Hello guys, welcome to current affairs for UPSC, PSC, IAS. Guys, अगर आप यूपीएससी सिविल सर्विसेज की तैयारी कर रहे हैं या किसी भी स्टेट सिविल सर्विसेज एग्जामिनेशन की तैयारी कर रहे हैं तो बिल्कुल सही जगह पर आप आए हैं। यहां पर सभी सोर्सेस से न्यूज को कवर किया जाता है, जैसे कि the Hindu, Indian Express, Times of India, Live Mint जैसे जो न्यूज़पेपर्स होते हैं उनकी न्यूज को कवर किया जाता है। पीआईबी की रिपोर्ट्स को डिस्कस करते हैं, राज्यसभा टेलीविजन में जो भी इंपॉर्टेंट डिबेट्स डिस्कशन आती हैं उनको लेक्चर के दौरान कवर किया जाता है। Even EPW, down to earth योजना जैसी जो मैगजीन्स होती हैं उनके आर्टिकल्स को भी कवर करते हैं। तो आप डेली रेगुलर अगर क्लासेस को अटेंड करेंगे, रिलीजियसली क्लासेस को फॉलो करेंगे तो आपको 100% गारंटी सक्सेस मिलेगी और आपका 100% गारंटी सिलेक्शन होगा। और 100% गारंटी सिलेक्शन का बाकायदा प्रूफ दिया जाता है, नीचे डिस्क्रिप्शन पर आपको प्रूफ्स मिल जाएंगे। आप चेक कर सकते हैं कि previous year civil services examination में हमने जो टॉपिक्स कवर कराए थे उन्हीं से रिलेटेड क्वेश्चंस बने हैं। तो फटाफट चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो। इवन हम लोग काफी सारे हाई क्वालिटी जनरल स्टडीज के कोर्सेज भी ऑफर करते हैं, तो आने वाली स्लाइड्स में आपको कोर्सेज की डिटेल्स भी मिल जाएगी और हमारे दूसरे चैनल्स की इंफॉर्मेशन भी आपको प्रोवाइड करा, करा दी जाएगी आने वाली स्लाइड्स में। और गाइज नीचे डिस्क्रिप्शन पर टेलीग्राम के चैनल की लिंक भी आपको मिल जाएगी, आप उस चैनल को भी ज्वाइन कर सकते हैं। प्लस डिस्कशन ग्रुप भी है जहां पर काफी सारे सिविल सर्विसेज के एस्पिरेंट्स मौजूद हैं जो कि डेली बेसिस पर, अ, अपने जो भी डाउट्स वगैरह जो होते हैं उनको डिस्कस करते हैं, तो आप उसको ज्वाइन कर सकते हैं। तो फुल फोकस के साथ स्टार्ट करते हैं current affairs की क्लास को। बट बिफोर that ये कुछ कोर्सेज की डिटेल्स और हमारे चैनल्स की डिटेल्स हैं। आने वाले कल के सिविल सर्वेंट्स को मेरा नमस्कार। तो चलो फटाफट अपन नाम के आगे आईएएस लगाने की तैयारी शुरू करते हैं। स्टार्ट करेंगे पेपर वन के पहले टॉपिक से। देखिए यहां पर एक डैम की बात हो रही है, डैम का नाम है दहला डैम, दहला डैम, दहला बांध। तो क्वेश्चन आपसे ये पूछा जाएगा कि ये डैम कहां पर लोकेटेड है। आपको अफगानिस्तान याद रखना है, अफगानिस्तान, और याद रखना है कि अफगानिस्तान का ये दूसरा सबसे बड़ा डैम है, ठीक है, दहला डैम। और हुआ यह था कि अब ये टॉपिक न्यूज में इसलिए था क्योंकि काफी महीनों से चल, चल रही लड़ाई के बाद तालिबान ने इस पर कब्जा कर लिया, इस डैम को कैप्चर कर लिया। That's why ये टॉपिक न्यूज में देखने को मिला था। अफगानिस्तान के कांधार प्रोविंस में ये डैम लोकेटेड है। एक और चीज ध्यान में रखना, नदी, क्वेश्चन ये आएगा अरगंडब, अरगंडाब नदी जो है वो कहां पर लोकेटेड है? तो आपको पता होना चाहिए अरगंडाब नदी जो है ये लोकेटेड है अफगानिस्तान में। तो ये दो चीजें इंपॉर्टेंट है, डैम की लोकेशन और नदी की लोकेशन, ये चीज ध्यान में रखना, ठीक है। अब गाइस वीनस को लेकर कुछ नई खोज सामने आई है, तो इस पर हम लोग थोड़ी सी चर्चा करने वाले हैं। और आगे बढ़ने से पहले आपको बता दूं गाइस कि एनवायरमेंट, जो कि आप जानते हैं एनवायरमेंट का जो टॉपिक है ये काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है, एनवायरमेंट का सिलेबस, एनवायरमेंट के टॉपिक्स, क्योंकि आपका यूपीएससी प्रीलिम्स एग्जाम और सिविल सर्विसेज का और फॉरेस्ट सर्विसेज का ये एक ही होता है प्रीलिम्स एग्जाम, और फॉरेस्ट सर्विसेज के एस्पिरेंट्स को टेस्ट करने के लिए एनवायरमेंट से रिलेटेड काफी सारे क्वेश्चन जो है वो सिविल सर्विसेज के प्रीलिम्स में होते हैं। तो इसके लिए मैंने एक कोर्स जो है वो अभी रिसेंटली शुरू किया है, नीचे डिस्क्रिप्शन पर कोर्स की लिंक आपको मिल जाएगी। पूरे एनवायरमेंट की आपकी तैयारी मैं खुद आप करवा रहा हूं, ठीक है। तो उस कोर्स को आप चाहें तो ज्वाइन कर सकते हैं, नीचे डिस्क्रिप्शन पर लिंक है, एक बार चेक कर लीजिएगा। अपना नया चैनल जो है Jha Sir Academy, उस पर वीडियो जो है वो अपलोड हुआ है, जनरल स्टडीज का जो अपना चैनल है, ठीक है। चलो एनीवेज अब मैं आपको वापस इस टॉपिक पर लेकर आता हूं। तो वीनस, वीनस का टॉपिक है, तो वीनस के बारे में आपको याद आ रहा होगा कि ये दूसरी बार है, अभी कुछ दिनों पहले भी वीनस को लेकर एक टॉपिक हम लोग को देखने को मिला था, एक खोज हुई थी। अब ये दूसरी बार वीनस को लेकर एक नई खोज सामने आ रही है। आपको शायद याद आ रहा होगा कि नासा के बारे में हमने डिस्कस किया था कि नासा का एक मिशन है सन की स्टडी करने को लेकर। तो बताओ जरा नीचे मुझे कमेंट बॉक्स पर इसका आंसर लिखकर कि सूर्य की स्टडी करने को लेकर नासा का कौन सा मिशन है। तो वो जो प्रोब था वो वीनस, वीनस के पास हम लोग को देखने को मिला था, वीनस से पास, वीनस के पास से गुजरा था, तो उसको वीनस के अपर एटमॉस्फेयर में कुछ रेडियो सिग्नल्स मिले थे। तो इसकी इसने जानकारी दी थी इस मिशन ने कि वीनस के पास जो है वो नेचुरल रेडियो सिग्नल्स मौजूद है, राइट। तो ये वाला जो टॉपिक है ये भी रेडियो वेव से ही रिलेटेड है, बट आप कंफ्यूज मत होना। अभी जो न, जो, जो खोज हुई है, नई जो डिस्कवरी हुई है, राइट, नई चीजें वीनस से रिलेटेड जो सामने आई हैं वो उससे बिल्कुल अल-, अलग है नासा के पार्कर सोलार प्रोब से। आपको शायद याद आ रहा होगा, आपने लिख भी दिया होगा इसका करेक्ट आंसर। ये जो नासा का जो मिशन है उसका नाम है पार्कर सोलार प्रोब। तो पार्कर सोलार प्रोब ने जो है ये डेटा, अ, बताया था, यानी कि इंफॉर्मेशन दी थी कि वीनस के, के पास जो है वो नेचुरल रेडियो, अ, रेडियो सिग्नल्स मौजूद हैं, यानी कि नेचुरल रेडियो वेव्स वहां पर हैं, राइट। तो वो इंफॉर्मेशन जो है वो उसको मिली थी, तो इसने हमें बताया था। बट अभी जो खोज हुई है ये नासा के दूसरे मिशन के थ्रू खोज हुई है। नासा का एक और मिशन हम लोग को देखने को मिलता है जिसके थ्रू नासा का एंटीना लगा हुआ है मोजावे डेजर्ट में, गोल्ड स्टोन एंटीना जिसे हम लोग बोलते हैं, मोजावे डेजर्ट जो कि कैलिफोर्निया में है। ये वाली चीज भी प्रीलिम्स के लिए ध्यान में रखना, कभी-कभी ऐसा आ सकता है कि मोजावे डेजर्ट कहां पर है, तो यूएसए, कैलिफोर्निया आपको थोड़ा सा ध्यान में रखना है, ठीक है। तो इनका जो एंटीना था इस एंटीना ने वीनस को 21 बार जो है वो वेव्स भेजी थी सन 2006 से लेकर 2020 के पीरियड में, और 21 बार ये वेव्स जो है वो लौटकर टकराकर बाउंस होकर वीनस से टकराकर वापस आई। तो जब वीनस से ये वेव्स टकराकर वापस आ रही थी तो साइंटिस्ट जो है वो स्टडी कर रहे थे इन रेडियो एकोस की, और फिर अब उन्हें वीनस प्लैनेट के बारे में कुछ इंफॉर्मेशन मिली है इसी रेडियो वेव्स को स्टडी करके, और वो क्या इंफॉर्मेशन है वो जानते हैं हम लोग। पहली चीज तो वीनस के एक्सिस की बात हुई। एक्सिस जो होता है ना, जैसे कि धरती का एक्सिस हम लोग को देखने को मिलता है जिस पर धरती जो है वो गोल घूमती है, आपको पता होगा, राइट। हमारी धरती का जो एक्सिस है वो टिल्टेड है, राइट, टिल्ट है उसमें। वैसे ही वीनस के एक्सिस में भी टिल्ट है। हमारी धरती का जो एक्सिस है वो 23.5 डिग्री पर उसका टिल्ट, उस पर उसका टिल्ट हम लोग को देखने को मिलता है। तेईस दशमलव पांच पांच डिग्री का झुकाव हम लोग को देखने को मिलता है धरती के एक्सिस का। पता है नहीं वाली बात, आपको पढ़ा होगा, बचपन से पढ़ते आ रहे हो। और वीनस के एक्सिस में जो टिल्ट है वो 2.64 डिग्री का बताया गया है, ठीक है। तो ये एक इंफॉर्मेशन है फैक्चुअल, वो थोड़ा सा ध्यान में रखना। और देखो हमारी धरती जो है वो चक्कर लगाती है, पूरी धरती गोल घूमती है, अपने एक्सिस पर रोटेट करती है, कितनी देर में? 24 घंटे में, है ना। ये वाली बात सभी लोग जानते हो, 24 घंटे में धरती एक चक्कर लगाती है अपना। बट वीनस जो है वो अपना खुद का एक चक्कर जो है वो 243.0226 डेज में लगाती है, धरती अर्थ के डेज में लगाती है। मतलब यानी कि हमारे एक दिन जो होता है वो 24 घंटे का हम लोग को देखने को मिलता है, तो एक दिन पर धरती जो है वो हमारी चक्कर लगाती है। बट वीनस जो है वो अपना खुद का चक्कर लगाती है 243.0226 डेज में। तो देखो एक फैक्चुअल इंफॉर्मेशन, कितने दिन इसको लगते हैं। और आपको पता है कि हमारी धरती जो है वो सूर्य का चक्कर 365 दिन में लगाती है, 365 डेज में लगाती है। वाली चीज भी आपको पता है, एक साल में हमारी धरती जो है वो सूर्य का पूरा चक्कर लगाती है। बट वीनस जो होता है वो सूर्य का पूरा चक्कर लगाता है 225 अर्थ डेज में, यानी कि 225 दिनों में सूर्य का चक्कर। मतलब कि जितना, मतलब उसको सूर्य का चक्कर लगाने में जितना समय लगता है और उससे ज्यादा समय उसको अपना खुद का, खुद का गोल घूमने में लगता है। मतलब कि आप देखो 225 डेज इसको सूर्य का चक्कर लगाने में लग रहा है, और एक दिन यानी कि एक पूरा घूमने में, यानी कि हमारी धरती का जो एक दिन होता है जिसमें धरती पूरा घूमती है, गोल घूमती है, वैसे ही वीनस अपने एक्सिस में उसको घूमने में और भी ज्यादा टाइम लगता है, 243 डेज लगते हैं। तो कभी-कभी स्टेटमेंट इस प्रकार के आ सकते हैं कि वीनस को ज्यादा समय लगता है, आ, मतलब अपने, अपने रोटेशन के कंपैरिजन में वीनस को ज्यादा समय लगता है सूर्य का चक्कर लगाने में। तो क्या ये स्टेटमेंट सही है? नहीं, राइट। सूर्य का चक्कर लगाने में उसको कम दिन लगता है और अपना खुद के एक्सिस में गोल घूमने में उसको ज्यादा समय लगता है, ज्यादा दिन लगता है। तो ये इस प्रकार की भी तैयारी आपको रखनी है, इस प्रकार के कंपैरिजन आपको ध्यान में रखने हैं। और आपके लिए एक टास्क, जितने भी प्लैनेट हैं सोलार सिस्टम के अंदर, तो आपके लिए टास्क है कि हर एक प्लैनेट जो है उसको अपना एक चक्कर रोटेशन करने में उसको कितना समय लगता है, राइट, कितने अर्थ डेज लगते हैं, हर एक प्लैनेट की आप इंफॉर्मेशन लिखिएगा नीचे कमेंट बॉक्स पर और अपने पास भी चार्ट बनाकर रखिएगा, क्योंकि ऐसी चीज अक्सर आ सकती है और इस प्रकार की जब इंफॉर्मेशन आ रही है तो आपको सिर्फ वीनस प्लैनेट से रिलेटेड ही नहीं जानकारी होनी चाहिए, बल्कि दूसरे प्लैनेट्स की भी इस टाइप की, इस प्रकार के डेटा की जानकारी होनी चाहिए, राइट। क्योंकि सब लोग जो है वो वीनस के बारे में पढ़ चुके होंगे, बट यूपीएससी है, राइट, वो उछालती है, वो दूसरी चीज आपसे पूछ लेगी, दूसरे प्लैनेट का की इंफॉर्मेशन पूछ लेगी, कंपैरिजन पूछ लेगी, चूज द करेक्ट पेयर वाले क्वेश्चन दे देगी या मैच द फॉलोइंग वाले ऐसे क्वेश्चन दे देगी। तो आप प्रिपेयर करके चलो इस, इस चीज को, और ये आपके तो सिलेबस में ही है तो आज ही पढ़ लेना। और दूसरी चीज, सूर्य का चक्कर लगाने में, एक पूरा कंप्लीट चक्कर लगाने में उसको कितना समय लगता है, कितने दिन लगता है, हर एक प्लैनेट की इंफॉर्मेशन आप नीचे कमेंट बॉक्स पर भी लिखकर बता सकते हैं। और अपने पास तो एक चार्ट बनाकर जरूर रख लीजिएगा अपने दीवार पे और उसको रोज देखिएगा, जिससे कि याद हो जाए आपको, ठीक है। एनसीईआरटी में वो चार्ट आपको मिल जाएंगे बने बनाए। अब देखो, वीनस जो प्लैनेट है उसका जो कोर है, जैसे धरती का भी कोर जो होता है, <clears throat> तो उसके कोर का जो डायमीटर है वो लगभग 7000 किलोमीटर का हम लोग को देखने को मिलता है। आप बताओ मुझे नीचे कमेंट बॉक्स पर लिखकर, धरती का जो डायमीटर तो समझते हो ना, ये बीच सेंटर पॉइंट हो गया ये सर्कल का, ये जो होता है वो रेडियस होता है और रेडियस का डबल ये पूरा डायमीटर होता है। पता है ना, ये वाली चीज तो मैथ्स में पढ़ी होगी आप लोगों ने। तो धरती का डायमीटर कितना है ये बताइए, और वीनस का डायमीटर यहां पर बताया गया है 7000 किलोमीटर का देखने को मिल रहा है। अब देखो, वीनस के बारे में यहां पर बात हो रही है और वीनस प्लैनेट के बारे में लगातार दो बार टॉपिक न्यूज में आ चुका है। तो मैं, मैं चाहूंगा कि अपन वीनस के बारे में पढ़ें कहां से, नासा की ही ऑफिशियल वेबसाइट से। मैं आपको लेकर आया हूं नासा की वेबसाइट जिसका नाम है space place dot nasa dot G O V, ठीक है। इस वेबसाइट पर मैं आपको लेकर आया हूं नासा की, ठीक है। वीनस के बारे में हम लोग थोड़ा सा पढ़ते हैं। वीनस जो है वो हालांकि सन से नजदीक नहीं है, ठीक है, बोला जाता है कि सन के नजदीक वीनस नहीं आता, बट फिर भी वो बहुत गर्म होता है, बहुत गर्म होता है वीनस सन से दूर होने के बावजूद। उसमें एक बहुत थिक एटमॉस्फेयर होता है, यानी कि एटमॉस्फेयर की उसकी परत जो होती है वो काफी थिक होती है, क्योंकि वहां पर काफी ज्यादा कार्बन डाइऑक्साइड और क्लाउड हम लोग को देखने को मिलते हैं जो कि सल्फरिक एसिड के वहां पर मौजूद रहते हैं। और ये सब गैस जो होती है वो, वो क्या करती है, हीट को ट्रैप कर लेती है। आज की रेट में हम लोग क्या बोल रहे हैं कि धरती के ऊपर कार्बन डाइऑक्साइड की लेयर जमती जा रही है, CO2 के एमिशन को कम करो, राइट। क्यों बोल रहे हैं हम लोग CO2 के एमिशन को कम करो? क्योंकि टेम्परेचर लेवल जो है वो इंक्रीज हो गया है, ये बात फैक्ट है ना। वैसे ही बहुत सारा कार्बन डाइऑक्साइड और सल्फरिक एसिड के बादल जो है वो छाए हुए रहते हैं, यानी कि ये ग्रीन हाउस गैसेस जो है वो छाई हुई रहती हैं वहां पर वीनस के ऊपर। इस यही कारण है कि वीनस इतना गर्म है। तो क्वेश्चन अगर ऐसा कुछ आ जाए कि वीनस के गर्म होने के कारण क्या है, वीनस तो बल्कि सूर्य से काफी दूर है, वो उतना गर्म नहीं होना चाहिए, बट फिर भी वो क्यों गर्म है इतना ज्यादा, राइट। तो उसकी वजह है ग्रीन हाउस गैस। तो ये चीज आपको ध्यान में रखनी है। गैस जो है वो हीट को ट्रैप करके रखती है और वीनस को गर्म रखती है काफी ज्यादा। इनफैक्ट इतना गर्म होता है वीनस कि लेड, लेड जैसा मेटल जो है वो पिघल जाता है, लेड जैसा मेटल, राइट। और वीनस जो है वो काफी एक्टिव प्लैनेट की तरह लगता है। इसमें हम लोग को माउंटेन्स, वॉल्केनोज तक देखने को मिलते हैं। तो क्या वीनस में वॉल्केनो है? हाँ है।
वीनस बिल्कुल साइज के मामले में धरती के बराबर ही है, राइट, और थोड़ा बहुत बड़ा हुआ तो हुआ, बट बाकी बराबर ही हम लोग को देखने को मिलता है, हल्का फुल्का साइज में बड़ा है। और देखो एक फैक्ट और आप जानो इसके बारे में, देखो हमारी धरती का जो रोटेशन होता है वो वेस्ट टू ईस्ट होता है या ईस्ट टू वेस्ट होता है, बताओ नीचे कमेंट बॉक्स पे लिखकर, वेस्ट टू ईस्ट, ठीक है। और ऑलमोस्ट सभी जितने भी प्लैनेट्स हैं वो वेस्ट टू ईस्ट डायरेक्शन में जो है वो रोटेट करते हैं, राइट। बट इसका जो रोटेशन जो होता है ना वो अपोजिट होता है, ईस्ट टू वेस्ट इसका रोटेशन हमें देखने को मिलता है, ठीक है। और इसका रोटेशन काफी स्लो होता है, जिसके बारे में मैंने आपको ऑलरेडी पूरा डेटा दे दिया है, अभी थोड़ी देर पहले ही हम लोगों ने बात करी थी रोटेशन के बारे में, और, अ, इसको सूर्य के चक्कर लगाने के बारे में हमने ऑलरेडी डिस्कस कर लिया था। इसके डे और ईयर जो होते हैं वो काफी बिल्कुल सिमिलर ही होते हैं, एक दिन जो है वो एक साल के इसका बराबर ही होता है एक प्रकार से, जैसा हमने अभी बात करी थी। और देखो हमारे यहाँ एक दिन में सूर्य जो है वो राइज होता है, एक दिन में सूर्य उदय होता है और अस्त होता है, राइट, एक ही दिन में, राइट, हमें ये चीज देखने को मिलती है। बट वीनस के अंदर सूर्य उदय होता है हर 170वें दिन में, 117 दिन में हर, राइट। अब मैंने आपको बताया था कि 243 डेज में ये पूरा एक चक्कर मारता है, बट हमारी धरती पूरा एक 24 आवर्स जो होते हैं, हमारी धरती के पूरा एक चक्कर जो मारती है वो, वो कितने, एक दिन में ही पूरा चक्कर होता है, और एक दिन में ही हम लोग को सनराइज सनसेट देखने को मिलता है। बट क्या होता है यहां पर थोड़ी साइकिल डिफरेंट है, यहां पर एक मतलब एक पूरे रोटेशन में ये दो बार सनराइज करवाता है, एक पूरे रोटेशन में, ठीक है। इसका मतलब है कि सनराइज जो होता है वो दो बार होता है हर साल, राइट, वीनस के अंदर, राइट। सनराइज दो बार ही होगा पूरे साल में। अगर क्वेश्चन आ रहा है कि सनराइज वीनस में कितनी बार होता है तो दो बार होता है। ये वाली चीज भी आपको थोड़ी सी ध्यान में रखनी है। इवन दिन उसमें सेम ही होगा, बट सूर्य उदय जो होगा वो दो बार होगा, क्योंकि बहुत धीरे धीरे ये रोटेट करता है ना, तो इसलिए सूर्य उदय जो है वो उसमें दो बार हम लोग को देखने को मिलता है, दो बार होता है, राइट, एक साल में, सिर्फ एक साल में दो बार होता है, राइट। ये चीज आपको ध्यान में रखनी है। और वीनस जो है वो उल्टे डायरेक्शन में, बैकवर्ड डायरेक्शन में मूव करता है, और सनराइज जो होती है वो वहां पर वेस्ट में होती है और ईस्ट में सेट होता है। हमारे यहाँ सूर्योदय जो होता है वो ईस्ट में होता है और अस्त जो होता है वेस्ट में होता है। यहाँ पर उल्टा है क्योंकि उल्टी घूमती है ये, राइट। हमारी धरती जो है वो वेस्ट टू ईस्ट घूमती है और दूसरे बहुत सारे प्लैनेट्स वेस्ट टू ईस्ट घूमते हैं, बट ये ईस्ट टू वेस्ट घूमता है। तो ये वाली चीज भी आप थोड़ी सी ध्यान में रखिएगा, बैकवर्ड रोटेट करता है ये। और इसके अलावा, इसके अलावा सिर्फ और सिर्फ मरकुरी, मरकुरी और वीनस, ये दो ऐसे प्लैनेट्स हैं जिनके पास मून नहीं है, चांद नहीं है कोई भी, राइट। और बहुत गर्म होता है ये। इसके अगर हम लोग बात करें तो वीनस को हॉटेस्ट प्लैनेट कहा जाता है अपने सोलार सिस्टम के अंदर, तो ये वाला पॉइंट भी ध्यान में रखना। टेरेस्टेरियल प्लैनेट है ये, यानी कि वहां पर कोई आपको नदियां वगैरह नहीं देखने को मिलेगी, पानी तो है ही नहीं, ऑब्वियस सी बात है, राइट। छोटा और रॉकी इसमें हम लोग को देखने को मिलते हैं, स्मॉल और रॉकी है ये। वीनस के अंदर थिक एटमॉस्फेयर है, जिसके बारे में मैंने आपको बता दिया, वही एक वजह है कि ये इतना ज्यादा हीट रहता है इसमें। इसमें वॉल्केनोज भी हैं। स्पिन जो है वो धरती के अपोजिट रोटेट करता है।
मतलब कि अपोजिट डायरेक्शन में इसका रोटेशन हम लोग को देखने को मिलता है। टाइम और डे के बारे में मैंने आपको बता ही दिया इसके, राइट। और इसके अलावा वीनस के नेबर की अगर हम लोग बात करें तो इसके पास कोई भी मून नहीं है, ये चीज आपको ध्यान में रखना। वीनस सेकंड प्लैनेट है सन से, मरकुरी के बाद वीनस आता है। इसका मतलब यह है कि मरकुरी और अर्थ जो है वो वीनस के नेबरिंग प्लैनेट्स हम लोग को देखने को मिलते हैं। वीनस की हिस्ट्री के बारे में भी जान लो तो कि इसमें बताया गया कि नासा की वेबसाइट पे कि एंशिएंट समय से वीनस की जानकारी है लोगों को, एंशिएंट टाइम से, बिना किसी टेलीस्कोप की मदद से। और वीनस में काफी सारे स्पेसक्राफ्ट भी जो है वो गए हैं, यानी कि उसकी स्टडी करने के लिए Mariner 2, Mariner 5, Mariner 10, Pioneer Venus 1, Pioneer Venus 2, और एक ऑर्बिटर है जो इसने ऑर्बिट लगाया यानी कि चक्कर लगाया वो है मैगेलन, ठीक है। तो ये सब चीज आपको ध्यान में रखना है। इस प्रकार से वीनस दिखता है, उसके बारे में भी आपको थोड़ी सी इंफॉर्मेशन पता होनी चाहिए, राइट। तो ये था पूरा ओवरऑल टॉपिक जिसका आपको एक जनरल वीनस से रिलेटेड आइडिया होना चाहिए। एक फैक्ट बस मैं आपको और ये बताना चाहता हूं कि वीनस और यूरेनस पूरे सोलार सिस्टम में सिर्फ यही दो प्लैनेट ऐसे हैं जो कि बैकवर्ड रोटेशन में मूव करते हैं। जैसे कि धरती वेस्ट टू ईस्ट मूव करती है, सिर्फ ये दो प्लैनेट्स ऐसे हैं जो कि ईस्ट टू वेस्ट मूव करते हैं। ये चीज आपको ध्यान में रखनी है, वीनस और यूरेनस, ठीक है। क्लियर है आपको यहां तक बातें? तो ये इंपॉर्टेंट फैक्ट्स के बारे में मैंने आपको बताया काफी डिटेल में, जिसकी आपको एक जानकारी होनी चाहिए। पेपर 2 के टॉपिक्स से कवर कर रहे हैं हम लोग। फेसबुक का एक ओवरसाइट बोर्ड, एक निगरानी बोर्ड हम लोग को देखने को मिल रहा है, जिसकी हम लोग चर्चा करने वाले हैं। ओवरसाइट बोर्ड, ये निगरानी बोर्ड, इसको सेटअप किया है, इसकी स्थापना करी है एक इंडिपेंडेंट बॉडी की तरह, जो कि मदद करेगी फेसबुक को ये फिगर आउट करने में कि किस कंटेंट को अलाउ करना चाहिए फेसबुक पर और किसको हटाना चाहिए, यानी कि किस टाइप के कंटेंट जो होंगे वो फेसबुक पर अलाउ किए जाएंगे, राइट, और किस टाइप के कंटेंट को हटाना है, रिमूव करना है, राइट। और फेसबुक जो है और उसके यूजर्स जो है वो इस बोर्ड को मामले रिफर कर सकते हैं। मतलब कि अगर कोई भी कंटेंट से रिलेटेड अगर कोई भी शिकायत करनी है किसी यूजर को, तो अब इस बोर्ड को वो शिकायत फॉरवर्ड कर सकते हैं। और जो भी डिसीजन ये बोर्ड देगा वो डिसीजन बाइंडिंग होगा फेसबुक में, यानी कि फेसबुक को उस डिसीजन को मानना पड़ेगा। हालांकि इस बोर्ड की अनाउंसमेंट ऑलरेडी 2018 में कर दी गई थी और ऑफिशियली इसकी शुरुआत अक्टूबर 22 2020 से कर दी गई है, ठीक है, इस बोर्ड के बारे में। और ये इंश्योर करने के लिए कि ये बोर्ड जो है वो इंडिपेंडेंट तरीके से काम करे, तो फेसबुक ने इसके लिए इररिवोकेबल ट्रस्ट, यानी कि ये ट्रस्ट ऐसा बनाया 130 मिलियन यूएस डॉलर का इनिशियल फंडिंग के साथ कि इस ट्रस्ट को जो है वो बंद नहीं किया जा सकता। मतलब कि जितने भी खर्चे होंगे इस बोर्ड को चलाने के लिए वो इस पैसों से जो है वो निकाल लिए जा सकते हैं, इस पैसों का उपयोग करके निकाले जा सकते हैं, यानी कि बोर्ड के मेंबर की सैलरी हो गई और जो ऑपरेशनल कॉस्ट वगैरह जो होती है वो सब कुछ, मतलब कहा जाता है कि लगभग जो है वो 5 सालों तक, 5 इयर्स तक जो है वो ऑलमोस्ट इन पैसों से जो है वो पूरा खर्चा निकाला जा सकता है। तो ये वाली चीज यहां पर बताई जा रही है। इसके अलावा यूनाइटेड स्टेट्स के लॉ फर्म बार्कर मैकेंजी, ठीक है, इनके द्वारा ऑपरेट किया जा रहा है एक पोर्टल, राइट, पोर्टल यानी कि वेबसाइट, राइट, उसके माध्यम से कोई भी व्यक्ति एक कैंडिडेट को इस बोर्ड की मेंबरशिप के लिए नॉमिनेट कर सकता है, राइट। तो ये वाली भी चीज है ना कि उन्होंने इस बोर्ड के मेंबरशिप के लिए पूरी चीज ओपन करके रखी हुई है, ट्रांसपेरेंसी इन्होंने करके रखी हुई है, एक पोर्टल बना दिया, वेबसाइट बना दी जिसमें कोई भी, कोई भी एक कैंडिडेट को इस बोर्ड की मेंबरशिप के लिए नॉमिनेट कर सकता है, राइट। तो ये वाली चीज हम लोग को देखने को मिलती है। तो ये सिंपल सा फैक्ट है, आपको तो ये ध्यान में रखना है कि फेसबुक का एक बोर्ड हम लोग को देखने को मिलता है जो कि मॉनिटरिंग करने के पर्पस के लिए है, निगरानी रखने के पर्पस के लिए कि किस टाइप के कंटेंट फेसबुक पर आ रहे हैं और किस टाइप के कंटेंट को अलाउ करना चाहिए या हटाना चाहिए, राइट, रिमूव करना चाहिए। तो अब देखिए बताया जा रहा है कि ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने इलेक्शन कमीशन की एक पिटीशन को रद्द कर दिया है, डिक्लाइन कर दिया है सुनने से, जो कि मीडिया की रिपोर्ट के ऊपर रोक लगाने से रिलेटेड थी। तो इसके बारे में हालांकि हमने कुछ दिनों पहले ही डिस्कस किया है, राइट। एक पिटीशन लगाई थी इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया ने ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट के पास कि मीडिया जो है वो रिपोर्ट ना करें। आपको पता होगा गाइस कि मद्रास हाई कोर्ट, अ, की जो एक डिवीजन बेंच है उसने एक, अ, अपना, अपना ज-, मतलब यानी कि ऐसे ही मौखिक जो है वो ओरली जो है वो एक कमेंट कर दिया था कि मर्डर का चार्ज जो है वो लगना चाहिए इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया के ऊपर। याद आ रहा है आपको, कुछ दिनों पहले इस मुद्दे पर हमने बात करी थी कि इन्होंने कह दिया था कि मर्डर का चार्ज लगना चाहिए इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया के ऊपर, क्योंकि इसने जो है वो, अ, इलेक्शन करवा दिए ऐसे समय पर जिस समय पर कोविड, अ, के केसेस जो है वो काफी बढ़ते जा रहे थे और इन इलेक्शन के कारण लोगों की मौतें हुई हैं, तो इसलिए इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया जो है वो जिम्मेदार है इन मौतों का और उसके अधिकारी जिम्मेदार हैं। तो इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया ने रिक्वेस्ट करी थी ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट से कि पुलिस को बोल दो कि कोई भी प-, मतलब किसी से भी कंप्लेन जो है वो ना ले इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया के अगेंस्ट इस टाइप की कंप्लेन, राइट। और बोल दो कि मीडिया को कि मीडिया जो है वो ऐसी रिपोर्टिंग जो है वो ना करे, लोगों के बीच में इस प्रकार की बातें ना बोले। तो ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने डिक्लाइन कर दिया, अ, इलेक्शन कमीशन की इस बात को सुनने से, राइट। तो पूरा मुद्दा क्या है, तो ये मैं आपको ऑलरेडी जो है वो एक्सप्लेन कर चुका हूं पूरे मुद्दे के बारे में। पहले भी हम लोगों ने डिस्कस किया था कि तमिलनाडु असेंबली का जब इलेक्शन हुआ था तो उस समय जो रैली वगैरह को अलाउ किया था इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया ने, तो उसी चीज को देखते हुए जो, अ, हाई कोर्ट है जजेस की, मद्रास हाई कोर्ट जो हम लोग को देखने को मिली थी, तो उनके जो जजेस हैं एक बेंच ने, वहां के जजेस ने ये बेसिकली ओरली जो है ये कमेंट कर दिया था कि इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया के खिलाफ मर्डर का चार्ज जो है वो लगाना चाहिए, राइट। तो ये वाली चीज यहाँ पर हम लोग को देखने को मिली थी, तो इसके बारे में काफी डिटेल हम पहले कवर कर चुके हैं। देखो ये जो ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने इलेक्शन कमीशन को जो मना किया है कि वो सुनवाई नहीं करेगा और वो अलाउ कर रहा है, मतलब कि एक प्रकार से उसने बोल दिया कि वो मीडिया को नहीं बोलेगा रिपोर्टिंग को रोकने के लिए, वो इसलिए कहा ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने कि right to freedom of speech को ध्यान में रखते हुए ये चीज कही है ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने। देखो जो रियल टाइम जो रिपोर्टिंग जो होती है कोर्ट की प्रोसीडिंग की, आजकल जो कोर्ट में जो केसेस वगैरह जो चलते हैं तो उसकी रियल टाइम जो है वो इंफॉर्मेशन हम लोग को देखने को मिलती है। आपको पता होगा कि काफी सारी वेबसाइट्स वगैरह जो होती हैं, सोशल मीडिया के फोरम्स काफी सारे ऐसे हम लोग को देखने को मिलते हैं जिसमें जो भी एक एक ऑर्डर या एक एक शब्द जो कोर्ट के अंदर जज बोलते हैं, लॉयर्स बोलते हैं, तो उसको जो है वो सोशल मीडिया पे इस प्रकार से रिफ्लेक्ट किया जाता है, बताया जाता है, राइट। काफी सारे लोग कमेंट्री भी करते हैं, आपको पता होगा, राइट। जैसे अयोध्या का केस था और UPSC को लेकर भी अभी जब जो केस हम लोग को देखने को मिला था, पिछले साल की बात है, 2020 की बात है कि UPSC के एग्जाम जो है उसको डिले कर दिया जाए, राइट, अक्टूबर में ना कंडक्ट किया जाए, इसको लेकर भी केस चल रहा था ना, बहुत ही आखिरी आखिरी दिन मिला एग्जाम के मेरे ख्याल से 2-3 दिन पहले ही ये चीज हो रही थी, फिर मतलब कोर्ट ने बोल दिया था कि कंटिन्यू किया जाए एग्जाम, एग्जाम निर्धारित समय पर ही हो गए। आपको याद आ रहा है ये वाली बात? तो ऐसे केसेस जो है वो बहुत सारे चल रहे थे, हम लोग को देखने को मिल रहे थे, तो उस पर काफी सारे लोग जो है वो लाइव कमेंट्री कर रहे थे, एक एक चीज जो जज ने बोली, फिर जो वकील ने बोली, तो ऐसा क्या अपडेट इसमें आता रहता है, ट्विटर पे आता रहता है, वेरियस फोरम्स पे आता रहता है, फेसबुक वगैरह के काफी सारे लोग यूट्यूब पे कमेंट्री भी करते हैं ये सब चीजें देखकर, राइट। तो ऐसी चीज होती है। तो ये रियल टाइम रिपोर्टेज हम लोग को कोर्ट की प्रोसीडिंग की देखने को मिलती है, जिसमें ओरल कमेंट्स भी होते हैं कि कोर्ट रूम में क्या-क्या कमेंट पास किए वो भी होते हैं, जो कि एक पार्ट है right, right to freedom of speech का। और टेक्नोलॉजी की मदद से ये सब रिपोर्टिंग जो है वो सोशल मीडिया फोरम्स के थ्रू जो है वो दिखाई जाती है, रियल टाइम अपडेट जो है वो वाइडर ऑडियंस को प्रोवाइड की जाती है, राइट। तो ये एक्सटेंशन हो जाता है फ्रीडम ऑफ स्पीच और एक्सप्रेशन का, जो, जो कि मीडिया के हाथ में, मीडिया जो है वो लोगों तक ये वाली बात बता रही है, राइट। हर एक मतलब लोगों को एग्जैक्ट रियल टाइम बेसिस पर इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करा रही है कि हुआ क्या है। तो ये वर्चुअल एक्सटेंशन है ओपन कोर्ट का, राइट। इस प्रकार का एक्सटेंशन ही हम लोग को ओपन कोर्ट का देखने को मिलता है। और ऐसी लाइव रिपोर्टिंग जो कोर्ट प्रोसीडिंग की होती है, तो ये बेसिकली सेलिब्रेशन का कॉज है एप्रीहेंशन की जगह, यानी कि शंका के बजाय ये उत्सव का कारण हम लोग को देखने को मिलता है, यानी कि लाइव रिपोर्टिंग हो रही है, ट्रांसपेरेंसी एक बहुत ह्यूज लेवल पर, मास लेवल पर हम लोग को देखने को मिल रही है। बट कुछ कुछ केसेस जो होते हैं जिसमें इस प्रकार की लाइव रिपोर्टिंग नहीं होती है, जैसे कि चाइल्ड सेक्सुअल अब्यूज का केस या हम लोग को किसी प्रकार का वैवाहिक मुद्दे जो देखने को मिलते हैं, मैरिटल इश्यूज जो हम लोग को देखने को मिलते हैं, राइट। तो इस चीज में बेसिकली कहा जाता है कि कोर्ट प्रोसीडिंग जो होती है वो लाइव नहीं होती है या उसकी रिपोर्टिंग जो है वो ऑनलाइन नहीं करवाई जाती, क्योंकि ये पर्सनल टाइप का मामला थोड़ा सा हो जाता है, एक व्यक्तिगत टाइप का मामला हो जाता है जिसमें अलाउ नहीं किया जाता कि इस प्रकार की जो केस है वो बिल्कुल ओपन हो जाए, यानी कि इस प्रकार से हर एक चीज जो है वो उसकी ओपनली जो है वो कंडक्ट की जाए, राइट। कोर्ट ने कहा है कि ओरल ऑब्जर्वेशन जब भी, भी हियरिंग सुनवाई के दौरान दिए जाते हैं तो वो पार्टी के लिए बाइंडिंग नहीं होते, ना ही वो जजमेंट का पार्ट होते हैं। जैसे कि बातचीत जब होती है ना, डिस्कशन होता है वेरियस चीजों का कोर्ट रूम के अंदर, राइट, लॉयर बोलते हैं कुछ चीज, जज कुछ चीज बोलते हैं, डिस्कशन होता है एक प्रकार का, राइट। तो वो सब जो चीजें होती है वो जजमेंट में रिकॉर्ड नहीं होती, ऑर्डर में रिकॉर्ड नहीं होती, बट हाँ वो सब जो चीजें होती है वो बेसिकली आ तो जाती है, राइट, बाहर मीडिया में। तो इसी चीज पर हम लोग को देखने को मिलता है कि लोग जो है वो फिर मुद्दे भी उठा लेते हैं कई बार, जैसे कि अभी इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया को लेकर चीज आई तो ईसीआई जो है वो परेशान हो गई है कि अरे यार लोग जो है वो ईसीआई पर फिर भरोसा नहीं करेंगे इस टाइप के कमेंट्स को देख देख कर बार बार।
और इस प्रकार के जो विचार जो होते हैं ना, यानी कि व्यूज वगैरह जो एक्सचेंज होते हैं, डिस्कशन वगैरह जो होता है, वो तो एक नेचुरल प्रोसेस हम लोग को देखने को मिलती है। और जजिंग की ये एक प्रकार की प्रोसेस होती है, जज करने की प्रोसेस होती है, बातचीत करके जज करते हैं जज की किस टाइप की घटना हुई, तो और थोड़ी सी बात करके जज करते हैं कि कौन सही है कौन गलत है, न्याय प्रोवाइड कराने के लिए। तो ये बेसिकली एक प्रकार की प्रोसेस है। और मद्रास हाईकोर्ट द्वारा की गई टिप्पणी की प्रकृति पर, यानी कि जो इन्होंने टिप्पणी करी थी इस प्रकार की, तो उस पर ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि कुछ सतर्कता और सावधानी से आज की सिचुएशन में उभरती हुई समस्याओं को दूर किया जा सकता है, राइट। प्रेजेंट प्रॉब्लम जो है उसको दूर कर, किया जा सकता है, राइट। तो ये वाली बात जो है वो ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने बताई है। और देखिए आज की डेट में क्या करने की अब आवश्यकता है, तो देखो जजेस जो हैं उनके लिए खुली अदालत में, ओपन कोर्ट में बिना सोचे समझे टिप्पणी करने में सावधानी बरतने की आवश्यकता पर और जोर देना चाहिए, क्योंकि ओपन कोर्ट है, लाइव पूरे रिकॉर्ड जो है वो जा रहे हैं, कमेंट्स भी लाइव जो है वो जो भी बातें चल रही है वो लाइव जा रही हैं। क्योंकि अगर ये गलत बोलेंगे, अगर कुछ भी ऐसे इस प्रकार की गलती होती है तो इंटरप्रेट किया जा सकता है, लोग उसे जो है वो उसकी व्याख्या की जा सकती है, लोग उसका दूसरा मीनिंग जो है वो निकाल सकते हैं, राइट। तो ऐसी चीज हमें देखने को मिल सकती है। इसके अलावा अगर हम बात करें लैंग्वेजेस की, चाहे वो बेंच की लैंग्वेज हो, आपस में बात करने वाली लैंग्वेज हो या जजमेंट वाली लैंग्वेज हो, तो ये बेसिकली शिष्टाचार के अनुकूल होनी चाहिए, राइट। और लैंग्वेज जो है ये एक इंपॉर्टेंट इंस्ट्रूमेंट हम लोग को देखने को मिलता है, एक महत्वपूर्ण उपकरण, उपकरण हम लोग को देखने को मिलता है जुडिशियल प्रोसेस का, न्यायिक प्रक्रिया का, जो कि संवैधानिक मूल्यों के प्रति संवेदनशील भी होता है, सेंसिटिव होता है कॉन्स्टिट्यूशनल वैल्यू के प्रति, राइट। तो ये वाली चीज हम लोग को देखने को मिलती है, तो इसकी आपको एक जानकारी होनी चाहिए। और इसी के साथ अपना पेपर टू जो है वो फिनिश होता है। अब हम लोग डिस्कस करेंगे पेपर थ्री के टॉपिक को। होपफुली ये वाला टॉपिक आपको अच्छे से क्लियर हो गया होगा इस मुद्दे के बारे में जो हमने बात करी कि मना किया, और आपको स्पेशली यहां पर इस टॉपिक में फोकस करना है ओपन कोर्ट के बारे में, राइट। और ये एक अच्छी चीज है जो आज की डेट में हो रही है, लोगों, लोगों तक ए टू जेड इंफॉर्मेशन जो है वो मिल रही है कि कोर्ट रूम में क्या चल रहा है, पहला पॉइंट। दूसरा पॉइंट, अगर ये चीज हो रही है तो जजेस को भी जो है वो मतलब अपनी भाषा पर कंट्रोल करना चाहिए, जो भी वो बोल रहे हैं उस पर उन्हें कंट्रोल करना चाहिए, वरना उससे इश्यूज जो है वो क्रिएट हो सकते हैं, राइट। तो ये वाली चीज हम लोग को देखने को मिली। अब पेपर थ्री के टॉपिक्स की तरफ आगे बढ़ रहे हैं। इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी वेवर हम लोग को कोविड नाइनटीन वैक्सीन के लिए देखने को मिला है। इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी क्या होती है, तो देखो इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी में जैसे कि यहां पर बात हो रही है वैक्सीन की, तो मैं बात करता हूं दवाइयों की, ठीक है, आसान भाषा में आपको समझाने के लिए। जैसे कि मैं हूं, मैंने सालों तक साइंटिस्ट रिसर्चर्स को हायर किया, राइट। और मान लेते हो पंद्रह साल, पंद्रह साल तक मैंने उन्हें जॉब दी, राइट, हायर किया, उनके ऊपर पैसा खर्चा किया कि एक नई दवाई जो है वो बनानी है, ठीक है, यानी कि आने वाले समय में जितने भी वायरसेस वगैरह जो आएंगे उसको निपटाने के लिए, उसको वायरसेस के इंपैक्ट को कंट्रोल करने के लिए और इम्यून सिस्टम को बूस्ट करने के लिए मैं एक दवाई जो है वो बनवा रहा था, ठीक है, साइंटिस्ट रिसर्चर से। इसमें लग गया मुझे पंद्रह साल, क्योंकि एक दो साल की तो बात नहीं होती, या महीने दो महीने एक दो दिन की तो बात नहीं होती कि दवाई बन जाए, उसके ऊपर काफी सारी रिसर्च होती है, काफी सारी रिसर्च फेल होती है, फिर ट्रायल होता है, फिर फेल होती है, फिर ट्रायल होता है, तब जाकर फिर बाद में आकर एक सटीक दवाई बन, बनकर आती है। पंद्रह साल लग गए मुझे एक दवाई बनाने में, ठीक है, पंद्रह साल, और होता है ऐसा ही होता है, ठीक है। अब मुझे क्या चाहिए यार, अब मेरी दवाई बनकर आ गई है, अब मुझे ये चाहिए सिक्योरिटी कि मेरी इस दवाई को कोई और बेचे ना, मतलब कि कोई और बनाकर मेरी दवाई के कंपोनेंट को कॉपी पेस्ट करके कोई और कंपनी उसको बेचना शुरू ना कर दे, नहीं तो फिर मैंने जो पंद्रह साल तक जो इन्वेस्टमेंट किया था वो तो पानी पानी हो जाएगा। और अगर इस प्रकार की सिक्योरिटी नहीं प्रोवाइड की जाएगी किसको, रिसर्चर्स को, राइट, एंटरप्राइजेस को, इनोवेटर्स को, तो ऑब्वियस ही बात है नए इनोवेशन होंगे नहीं। लोग सोचेंगे ना कि अरे यार फालतू में इतना पैसा लगा के इनोवेशन करना करेंगे, दूसरी कंपनी आके कॉपी करके ले जाएगी, क्या मतलब है ना। तो ये वाली चीज होती है इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी, यानी कि एक व्यक्ति की खुद की प्रॉपर्टी, उसने उसका खुद का इनोवेशन, उसका खुद का डिजाइन, जैसे कि म्यूजिक में भी वाली चीज होती है, मेरा छोटा भाई म्यूजिक प्रोड्यूसर है, राइट, तो म्यूजिक वगैरह जब वो प्रोड्यूस करता है अपने, तो उसका वो कॉपीराइट जो है वो <clears throat> ले लेता है, राइट, जैसे कि यानी कि रजिस्टर करा देता है, जिससे कि उसके म्यूजिक को कोई और अगर सेल करेगा तो वो उसके खिलाफ कार्रवाई कर सकता है या बिना परमिशन के उसका यूज करेगा। इवन उसने अपना ट्रेडमार्क भी करा रखा है। ट्रेडमार्क जो होता है वो नाम के लिए होता है, उसका, उसका जो ब्रांड नेम है वो एपिक सेंसेशन है, और इस नाम को कोई भी यूज नहीं कर सकता। अगर कोई यूज करेगा तो वो उसके खिलाफ कार्रवाई कर देगा, क्योंकि उसका ट्रेडमार्क रजिस्टर्ड है, उसने ये सब चीजें करा रखी है, मतलब कि उसने अपनी इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी को सिक्योर करके रखा है। अब मैं जो ये पंद्रह साल से दवाई बनवा रहा हूं और इसका अगर मैं इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी नहीं रजिस्टर कराऊंगा तो ऑब्वियस ही बात है कि कोई भी दूसरा व्यक्ति जो है वो उसी सेम कंपोनेंट का यूज करके जिसका मैंने यूज किया, क्योंकि दवाइयों पे आप पूरा कंपोनेंट देख सकते हैं, लिखा रहता है, सामने वाला व्यक्ति उसी कंपोनेंट को चुराकर दो साइंटिस्ट को बैठाकर तुरंत दवाई बनवा लेगा और फिर उसको सेल आउट करना शुरू करेगा। यानी कि मैंने जो पिछले पंद्रह साल तक खर्चा किया, इन्वेस्टमेंट किया, मेहनत की, वो पूरी फेल हो जाएगी, सामने वाला बंदा जो है वो मावा खा के निकल जाएगा, राइट, लड्डू सामने वाले बंदे को मिल जाएगा। तो ऐसे में तो ये तो गड़बड़ वाली बात है। तो अब आप समझ गए होंगे इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी की इंपॉर्टेंस क्या है और इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी होती क्या है, राइट। तो ये चीज आप समझ गए। तो अभी क्या हो रहा है, इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी के वेवर की बात करें तो नाम से, टॉपिक से समझ में आ रहा है कि आज की डेट में जिन कंपनीज के पास राइट्स हैं, राइट, कोरोना वायरस की वैक्सीन को बनाने के, जिन जो रजिस्टर्ड है, तो इमरजेंसी सिचुएशन को देखते हुए वो इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी को वेव कर दिया है। मतलब कि कोई भी जो है वो वैक्सीन बनाने के लिए सामने आ सकता है, कोई भी इंटरप्राइज आ सकती है और वो शुरू कर सकती है इन्वेस्टमेंट करके वैक्सीन बनाना, वैक्सीन का प्रोडक्शन करना। तो यूनाइटेड स्टेट्स ने अनाउंस कर दिया है कि इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी को वेव कर रहे हैं ये कोविड नाइनटीन वैक्सीन के लिए, राइट। और इन्होंने कहा है कि एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी सर्कमस्टेंसेस में ये चीज की जा रही है, एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी मेजर के लिए, ठीक है, असाधारण परिस्थितियों के लिए असाधारण उपाय के तौर पर इसको किया जा रहा है, राइट। क्योंकि कोविड नाइनटीन टीकों के हेतु जो इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी का जो संरक्षण है तो उसके कारण से काफी सारी दूसरी कंपनीज को प्रॉब्लम जा रही थी, राइट, वैक्सीन बनाने में, वैक्सीन प्रोड्यूस करने में, तो इसलिए उन्होंने इसको ओपन कर दिया, राइट, वेव कर दिया, राइट। अमेरिका वर्ल्ड है, वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन में हम लोग को टेक्स्ट बेस्ड नेगोशिएशन जो देखने को मिलता है तो उसका अनुसरण करेगा, यानी कि उसको परस्यू करेगा इस चीज के लिए, इस वेवर के लिए। तो ये वाली बात यहां पर बताई गई है, तो इस पर भी हम लोग बात करेंगे। तो टेक्स्ट बेस्ड नेगोशिएशन क्या होता है, राइट, पाठ्य आधारित समझौते क्या होते हैं। तो इसके तहत जो वार्ताकार जो होते हैं, यानी कि जो भी नेगोशिएटर होते हैं, जो आपस में नेगोशिएट कर रहे होते हैं, तो अपन अपने पसंदीदा शब्दों का प्रयोग करते हुए तैयार किए गए प्रस्ताव लेखों का परस्पर आदान प्रदान करते हैं, यानी कि जो भी उनके जो लेख होते हैं, टेक्स्ट जो होते हैं, जो उन्होंने तैयार किए हुए होते हैं, राइट, तो उसको एक्सचेंज करते हैं वो, यानी कि अपने जो भी पसंदीदा वर्ड्स हैं, शब्द हैं, प्रेफर्ड वर्ड, उसके अकॉर्डिंग, राइट। और इसके बाद काफी लंबे समय से चले आ रहे विषय के समाधान पर एक आम सहमति बनाते हैं। तो ये वाली चीज होती है कि दो कंपनीज हैं, <clears throat> अगर उनको डील करना है, जैसे कि एक कंपनी के पास इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी है, ऐसा मान के चलो इसके पास राइट्स है वैक्सीन बनाने में, बनाने के लिए, दूसरी कंपनी बोलती है दूसरे देश की, यार हमें दे दो, अलाउ कर दो, हमें परमिशन दे दो बनाने की, तो ये इस प्रकार की चीज हो जाती है, ठीक है। अब intellectual property waiver COVID nineteen vaccine का मतलब क्या है? तो आईपी वेवर एक स्पेस ओपन कर रहा है कोविड नाइनटीन वैक्सीन के प्रोडक्शन के लिए इमरजेंसी यूज अथॉराइजेशन के तौर पर, राइट। और जैसे कि वैक्सीन जो बनाई गई है फाइजर के द्वारा, मॉडर्ना के द्वारा, AstraZeneca, right, Novavax, Johnson and Johnson, Bharat Biotech, भारी मात्रा में इसका प्रोडक्शन जो है वो हो सके, इसके लिए ये वेव किया जा रहा है, राइट, यानी कि सभी लोग जो है वो और ज्यादा प्रोडक्शन कर सकें। तो ज्यादा प्रोडक्शन जो है वो आज की रेट में हाई इनकम कंट्रीज के पास ही हम लोग को देखने को मिल रहा है, और मिडिल इनकम कंट्री जो है वो प्रोड्यूस कर नहीं पा रही है क्योंकि उनके पास लाइसेंसिंग और टेक्नोलॉजी की प्रॉब्लम है, राइट, और वो फिर यूज भी नहीं कर पाते, उसमें अड़चन जो आ जाती है वो इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी को लेकर आ जाती है कि उनके पास राइट ही नहीं है बनाने के, राइट। और पहले ये वाला प्रपोजल जो है वो इंडिया और साउथ अफ्रीका से आया था। अक्टूबर 2020 में इंडिया और साउथ अफ्रीका ने वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन को कहा था कि कुछ कंडीशन में ट्रेड रिलेटेड एस्पेक्ट जो इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट्स के हैं, यानी कि ट्रिप एग्रीमेंट जो है उसको रिलैक्स कर दिया जाए, राइट। और अफोर्डेबल मेडिसिन प्रोडक्ट जो है वो उसका एक्सेस लोगों तक पहुंच सके कोविड नाइनटीन को रोकने के लिए, तो इसके लिए ये चीज की जाए, यानी कि रिलैक्सेशन इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट्स में प्रोवाइड किया जाए। तो ये ऑलरेडी हम लोगों ने पहले कहा भी था, क्योंकि हमें पता है ना कि अब एक कंपनी है, जैसे कि अभी जो हमने देखा था कुछ समय पहले कि रशिया जो है वो बना रही है ये रेमडेसिविर जो मेडिसिन है, राइट, ये ड्रग जो है रेमडेसिविर, तो यूएसए के अंदर ये ड्रग जो है वो हम लोग को देखने को मिलता है, यूएसए की कंपनी का है, और यूएसए ने मना कर दिया था कि हम ये कंपनी से एक्सपोर्ट नहीं करेंगे, राइट। तो रशिया ने क्या बोला कि मैं इमरजेंसी को देखते हुए मैं दूसरी कंट्री की इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी का यूज करूंगा, राइट। तो इसके बारे में आपको याद रखो हमने डिस्कस किया था, बट अभी यूएसए ने खुद ने बोल दिया है क्योंकि इतने सारे देश जो है वो उससे वो बोल रहे थे, राइट, रिक्वेस्ट कर रहे हैं, और ऑब्वियसली बात है कि यूएसए की जो इमेज है वो अभी खराब होती जा रही है, राइट, लगातार किसी ना किसी रीजन के चलते, जैसे कि ईरान के ऊपर उसने प्रेशर क्रिएट किया, राइट, हम लोग को देखने को मिला, जैसे कि <clears throat> हम लोग को देखने को मिला, देखो ईरान के ऊपर उसने प्रेशर क्रिएट किया था तो वो तो उसका एक अलग इशू था, और कहीं ना कहीं ईरान भी उल्लंघन कर रहा था वेरियस चीजों का, इसलिए उसने ऐसा किया था, वो तो वो दो कंट्री के बीच का इशू है। बट इसने क्या बोल दिया था कि कोई भी कंट्री ईरान के साथ किसी भी प्रकार का ट्रेड करेगी तो उसके खिलाफ यूएसए कार्रवाई कर देगा, उसके ऊपर भी इकोनॉमिक जो सैंक्शन जो है वो इंपोज कर देगा इस प्रकार से, राइट। तो वो चीज गलत करी यूएसए ने, तो उसको लेकर काफी सारी कंट्री जो है वो पसंद नहीं करी थी। दूसरी हरकत थी यूएसए की, जैसे कि क्लाइमेट चेंज के मुद्दों से वो बाहर हो गया, उसने मना कर दिया कि क्लाइमेट चेंज में किसी प्रकार का कंट्रीब्यूट नहीं करेगा, वो ट्रंप के एडमिनिस्ट्रेशन में। बट बिडेन जो है वो थोड़ा थोड़ा चीजें समझ रहे हैं, अब चेंज कर रहे हैं, राइट। तो कंट्री ने जो है वो कहा था पहले भी कि ट्रिप्स काउंसिल को रिकमेंड किया था कि as early as possible waiver जो है वो शुरू हो जाए, उसको इंप्लीमेंट कर दिया जाए, राइट। चार सेक्शन में उसको एनफोर्स कर दिया जाए जो एग्रीमेंट के सेकंड पार्ट में, और इसका जो सेक्शन है वन फोर फाइव सेवन, तो ये कॉपीराइट और रिलेटेड राइट से हम लोग, राइट से रिलेटेड हम लोग को देखने को मिलता है, इंडस्ट्रियल डिजाइन से रिलेटेड, पेटेंट से रिलेटेड, राइट, दवाइयों का जो होता है वो पेटेंट होता है, राइट, तो उससे रिलेटेड वाली चीज हम लोग को देखने को मिलती है। अनडिस्क्लोज्ड इंफॉर्मेशन के प्रोटेक्शन से रिलेटेड, तो ये सेक्शन जो है वो डील करते हैं। तो कहा कि इसमें रिलैक्सेशन जो है वो लाया जाए। पेटेंट और आईपी राइट्स क्या होते हैं वो मैंने आपको बता ही दिया। पेटेंट जो है वो एक पावरफुल इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी है, वो एक्सक्लूसिव मोनोपोली होती है जो कि ग्रांट की जाती है एक गवर्नमेंट के द्वारा एक इन्वेस्टर को, right, limited pre specified time के लिए। अब देखो दवाइयों का जो पेटेंट होता है ना वो बेसिकली बीस सालों का होता है, यानी कि कहा जाता है कि एक कंपनी जो है वो पेटेंट बीस सालों तक जो है वो एंजॉय कर सकती है, फिर वो दूसरी कंपनी को जो है वो चला जाता है। जैसे आपने देखा होगा काफी सारी जो ब्रांडेड दवाइयां जो होती हैं वो महंगी होती हैं, बट ऐसी दवाइयां जो जेनरिक होती है वो सस्ती होती हैं। अब ब्रांडेड और जेनरिक में कोई डिफरेंस नहीं है, सिर्फ प्राइस का डिफरेंस है। जेनरिक दवाई खा के भी बुखार मिटेगा, बुखार खत्म होगा, अगर बुखार है तो ब्रांडेड दवाई खा के भी बुखार खत्म होगा। बट ब्रांडेड जो दवाई होती है, जैसे कुछ इस प्रकार से होता है, मैं आपको एक्सप्लेन करता हूं तब आप समझोगे। मान लेते ब्रांडेड दवाई पांच सौ रुपए की है तो जेनरिक दवाई जो होगी ना पचास रुपए की होगी, लिटरली इतना डिफरेंस होता है। इसलिए मैं अपने काफी सारे स्टूडेंट्स को यही बोलता हूं, कोशिश किया करो डॉक्टर के पास जब जाओ और डॉक्टर अगर महंगी दवाई लिख दे तो अगली बार उससे मीट करो, आप मुलाकात करो, तो कोशिश करना उससे बोलना कि सर जेनरिक दवाई लिख दो प्लीज, राइट, या फिर मेडिकल स्टोर में, या तो फिर आप खुद ब खुद जो है वो जो डॉक्टर जो दवाई लिखी है ना तो उसके ऑल्टरनेटिव पे जेनरिक दवाई जो है वो सर्च करके मांग सकते हो मेडिकल वालों से, तो वो भी दे देंगे, <clears throat> उसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो ऐसा करना चाहिए कभी कभी, जैसे कि स्पेशली आपको लगता है कि हाँ यार थोड़े पैसे जो है वो आप बचा सको, राइट, तो उस चीज़ के लिए आप कर सकते हो उस प्रकार की चीज़ें। बट हाँ, ये मैंने आपको बताया था इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी जो पेटेंट जो होता है वो एक मोनोपोली प्रोवाइड करा देता है इन्वेंटर को, जो है वो मोनोपोली मिल जाती है कि वो लिमिटेड पीरियड के लिए प्री स्पेसिफाइड टाइम के लिए जो है वो अपने प्रोडक्ट के ऊपर उसकी मोनोपोली होती है, यानी कि उसके प्रोडक्ट को कोई और सेल आउट नहीं कर सकता। जैसे कि मेडिसिन के मामले में 20 साल की मोनोपोली प्रोवाइड की जाती है, राइट। तो लीगल राइट्स प्रोवाइड कर दिए जाते हैं, राइट, कि जिससे कि दूसरे लोग उसके इन्वेंशन को कॉपी ना करें। वही पूरी चीज, पूरी कहानी जो मैंने थोड़ी देर पहले एक्सप्लेन करी थी, वही थ्योरी में यहाँ पर लिखी हुई है। पेटेंट बेसिकली इधर प्रोसेस पेटेंट हो सकता है या प्रोडक्ट पेटेंट हम लोग को देखने को मिल सकता है। प्रोडक्ट पेटेंट क्या होता है, ये इंश्योर करता है कि जो अधिकार होंगे फाइनल प्रोडक्ट के वो प्रोटेक्टेड होंगे, यानी कि उस प्रोडक्ट को सिर्फ वही व्यक्ति सेल आउट कर सकता है मार्केट में, उसके अलावा और कोई बिना उसकी परमिशन के नहीं कर सकता। कि कोई दूसरा जो है जो पेटेंट होल्डर नहीं है तो उसको अलाउ नहीं किया जा सकता मैन्युफैक्चरिंग करने के लिए उस प्रोडक्ट की। वही चीज जो मैं अभी आपको एक्सप्लेन कर रहा था, right, specified period of time के लिए। और दूसरा होता है प्रोसेस पेमेंट, तो ये अलाउ करता है किसी व्यक्ति को पेटेंट होल्डर, होल्डर के अलावा, यानी कि दूसरे व्यक्ति को जिसके पास इसका पेटेंट नहीं है, कि ये मैन्युफैक्चर कर सकते हैं उस पेटेंट प्रोडक्ट को उस प्रोडक्ट में मॉडिफाई करने के बाद, यानी कि थोड़े से मॉडिफिकेशन करके उसको जो है वो कर सकते हैं, राइट। जैसे कि ये वाली चीज अक्सर हम लोग को देखने को मिलती है कि इसमें होती है, यानी कि बुक्स वगैरह में हम लोग को वाली चीज देखने को मिलती है, क्योंकि देखो कंटेंट है, सिलेबस है, वो हर एग्जाम का एक जैसा ही है, बट जो अलग-अलग जो बुक्स होती हैं आप देखेंगे, जैसे कि फॉर एन एग्जाम्पल अगर न्यूज की भी मैं आपसे बात करूं, ठीक है, न्यूज की भी मैं आपसे बात करूं तो आप समझ पाओगे। जैसे कि आप न्यूज़पेपर उठाओ, तो हिंदू उठाओ, Indian Express उठाओ, राइट, कोई भी न्यूज़पेपर आप 3 4 5 उठा के रख लो। अब जो न्यूज जो आई है वो हर न्यूज़पेपर में दिखेगी आपको थोड़ी सी अलग, थोड़े से उसमें सेंटेंस में चेंजेस आ जाएंगे, बट न्यूज तो एक ही होगी ना, न्यूज तो चेंज हो नहीं सकती है, राइट। जैसे कि यूनाइटेड स्टेट्स ने वेव कर दिया, राइट, यानी कि छूट दे दी इस इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट में, तो सभी न्यूज़पेपर में ये वाली न्यूज छपेगी, बट अलग-अलग टाइप से वो दूसरी फोटो यूज कर लेंगे, सेंटेंसेस का थोड़ा अलग तरीके से उपयोग कर लेंगे, कुछ एडिशनल डिटेल डाल देंगे। तो उनने क्या किया, चेंज कर दिया, जिससे कि कॉपीराइट का इशू जो है वो उनके ऊपर ना आए, तो ये मॉडिफाई कर दिया। तो ये क्या होता है, प्रोसेस पे, पेटेंट। तो ध्यान में रखना, प्रोडक्ट पेटेंट और प्रोसेस पेटेंट में क्या डिफरेंस है, ये चीज आपको थोड़ी सी ध्यान में रखनी है, ठीक है। अब देखिए इंडिया के पास पेटेंट को लेकर हम लोग को क्या व्यवस्था देखने को मिलती है, तो इंडिया पहले प्रोडक्ट पेटेंटिंग करती थी 1970 से पहले, फिर इसने प्रोसेस पेटेंटिंग करना शुरू कर दिया, ठीक है। प्रोसेस पेटेंटिंग मतलब कि एक मैन्युफैक्चरर जो है वो प्रोडक्ट को मॉडिफाई करके जो है वो सेल कर सकता है।
ठीक है, तो इसने क्या किया, इंडिया को एक प्रोड्यूसर बना दिया जेनरिक ड्रग का। इंडिया के अंदर काफी सारी कंपनी, स्पेशली सिप्ला की अगर हम लोग बात करें तो ये अफ्रीका को नाइनटीन नाइंटीज़ में एंटी एचआईवी ड्रग जो है वो प्रोवाइड कराना इसने शुरू कर दिया था। मतलब कि दूसरी कंपनी हल्का सा मॉडिफिकेशन करके प्रोडक्ट जो है वो बना सकती है, प्रोडक्ट मैन्युफैक्चर कर सकती है, यानी कि इंटेलेक्चुअल जो प्रॉपर्टी है किसी की, यानी कि किसी का जो इतने सालों की किसी की मेहनत जो है उसमें हल्का सा मॉडिफिकेशन करके, हल्का सा चेंज करके जो है वो कर सकती है, अलाउ कर सकती है सामने वाली कंपनी को करने के लिए, यानी कि, अ, प्रोडक्ट बनाने के लिए, राइट। तो ये चीज हो गई थी। बट क्या हुआ, बाद में जाकर 2005 में एक इशू आना शुरू हुआ, राइट। 2005 में या उससे पहले ही इशू होना शुरू हो गया था। तो ट्रिप्स एग्रीमेंट के दायित्वों के कारण हुआ यह था कि वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन जो है उसने कहना शुरू कर दिया कि यार इंडिया तो ये गलत कर रही है, इंडिया किसी की इतने साल की मेहनत जो है वो इस प्रकार से खराब कर रही है प्रोसेस पेटेंटिंग के, के, के अंडर, राइट। तो हमने अपने पेटेंट एक्ट को 2005 में अमेंड किया और जो प्रोडक्ट थे पेटेंट के, जैसे कि फार्मा, केमिकल्स और बायोटेक सेक्टर के, तो इनमें हम लोगों ने स्टॉप कर दिया, राइट, कि इसमें प्रोसेस पेटेंटिंग नहीं होगी, प्रोडक्ट पेटेंटिंग होगी, राइट। बाकी दूसरे में, अ, प्रोसेस पेटेंटिंग हम लोग को देखने को मिलती है। इसीलिए तो जो न्यूज वगैरह न्यूज एजेंसी होती है तो वो क्या करती है, वो थोड़ा सा मॉडिफाई करके जो है वो, अ, अपने आर्टिकल्स में थोड़ा सा मॉडिफिकेशन के बाद हम लोग को देखने को मिलता है कि वो, अ, या कुछ एडिशनल डिटेल डालने के बाद जो है वो यूज कर लेती है कंटेंट को, राइट। तो उसमें क्या हो रहा है, प्रोसेस पेटेंटिंग ये हम लोग को देखने को मिल रही है जो कि अलाउड है, बट ये तीन सेक्टर में प्रोसेस पेटेंटिंग अलाउड नहीं है। ये चीज ध्यान में रखने की आवश्यकता है प्रीलिम्स पॉइंट ऑफ व्यू से, ठीक है। क्लियर है आपको यहाँ तक बातें? और इसी के साथ ये पूरा टॉपिक खत्म हो गया। काफी अच्छे से, काफी डिटेल में हमने वेरियस चीजों के बारे में यहाँ पर चर्चा करी, बात करी। गाइस अब बताया जा रहा है कि NPCI, National Payment Corporation of India, इन्होंने क्रिप्टो करेंसी के ट्रेड को बैन करने से मना कर दिया। इन्होंने कहा है कि क्रिप्टो करेंसी पर ट्रेड जो है वो अप्रूव्ड है और वो कंटिन्यू रहेगा। इन्होंने ट्रेड को बैन करने से मना कर दिया है। तो National Payment Corporation of India, इन्होंने क्रिप्टो करेंसी ट्रांजैक्शन को बैन करने से रिफ्यूज कर दिया है। इन्होंने इवन बैंक को ये चीज कही है कि बैंक के ऊपर पूरे दायित्व छोड़ दिए हैं कि बैंक का डिसीजन जो होगा <clears throat> वो बैंक अपने हिसाब से ले सकती है कि बैंक को क्रिप्टो करेंसी पे ट्रेड करना है या नहीं करना है, तो वो सोनली डिसीजन जो होगा वो बैंक का होगा, ऐसा इन्होंने कह दिया है। और आपको पता होना चाहिए, पहले भी हम लोगों ने कुछ आर्टिकल्स में डिस्कस किया हुआ है, काफी सारे बैंक्स और काफी सारी कंपनीज आज की डेट में क्रिप्टो करेंसी पर ट्रेडिंग कर रही हैं। और गाइज आपको बता दें कि आने वाला फ्यूचर जो है वो क्रिप्टो करेंसी के ऊपर ही बेस्ड हम लोग को देखने को मिलने वाला है। हालांकि क्रिप्टो करेंसी को पसंद इसलिए नहीं किया जाता है क्योंकि बिटकॉइन को लेकर, क्योंकि बिटकॉइन जो है उसका उपयोग जो है वो दुनिया जहां के आपको पता ही है कि हैकर्स करते हैं, क्योंकि वो इसलिए करते हैं क्योंकि इसके अंदर जो है वो प्रिवेसी बहुत ही स्ट्रांग है और इसके ट्रांजैक्शन को कोई भी जो है वो मतलब देख नहीं सकता कि कहाँ, मतलब किस अकाउंट पर जो है वो पैसा आया और कहां से गया, तो वो लीक नहीं हो सकती है ट्रांजैक्शन की डिटेल्स, राइट। और जो बिटकॉइन है उसकी कोई रेगुलेटरी अथॉरिटी नहीं है। अब ये रेगुलेटरी अथॉरिटी का क्या फंडा है और क्यों लोग बिटकॉइन को पसंद नहीं करते, तो वो भी चीज आप समझो एक बार, ठीक है। जैसे फॉर एन एग्जाम्पल मेरा बैंक अकाउंट है, अगर मेरे बैंक अकाउंट से कुछ पैसे कटते हैं, ठीक है, तो मैं बैंक को कंप्लेन कर सकता हूं, बैंक से पूछ सकता हूं कि क्यों कटे हैं, बैंक के पास जा सकता हूं। बट बिटकॉइन के मामले में कोई रेगुलेटरी अथॉरिटी नहीं है, राइट। यानी कि जो कि अगर मेरे वॉलेट से अगर बिटकॉइन खत्म हो जाता है एकदम से बिना मेरी परमिशन दिए, राइट, तो मेरे पास कोई अथॉरिटी नहीं है जिसके पास जाकर मैं कंप्लेन कर सकता हूं कि मेरे बिटकॉइन जो है वो अचानक से मेरे वॉलेट से निकल गए, राइट। तो ये एक चीज है। बट आपको बता दें कि काफी सारी इवन इंडिया भी जो है वो बिटकॉइन फिनटेक कंपनी जो है हमारी फिनटेक कंपनी समझते हो ना, जो ये इस प्रकार की फाइनेंशियल टेक्नोलॉजी बनाती है, जैसे कि इंटरनेट बैंकिंग हो गया, मोबाइल एप्लीकेशन हो गया, इस प्रकार की इंटरनेट बैंकिंग के लिए, तो वो फिनटेक कंपनी उस पर काम करती है, राइट। तो आज की डेट में ये सब कंपनी जो है वो बिटकॉइन के ऊपर, बिटकॉइन नहीं crypto currency, sorry crypto currency के ऊपर जो है वो काम कर रही है। जैसा जैसी जैसा बिटकॉइन है ना, वैसी क्रिप्टो करेंसी के ऊपर काम कर रही है, क्योंकि आने वाला समय जो है वो क्रिप्टो करेंसी के ऊपर ही है, क्योंकि इसमें जो टेक्नोलॉजी यूज की जाती है वो बहुत ही बेहतरीन टेक्नोलॉजी है, राइट। और ऐसी टेक्नोलॉजी जिस पर हैकिंग वगैरह करना नेक्स्ट टू इम्पॉसिबल होता है, राइट, उसको हैक करना, राइट, तो वाली चीज है। बट एक रेगुलेटरी अथॉरिटी अगर क्रिप्टो करेंसी के पास होगी तो वो क्रिप्टो करेंसी काफी सिक्योर रहेगी। जैसा आपको पता है कि फेसबुक भी और इवन चाइना ने तो चालू ही कर दी अपनी खुद की क्रिप्टो करेंसी, फेसबुक भी इस पर काम कर ही रही है, इसने भी लॉन्च कर दिया था, आपको शायद याद आ जाए, मैंने पढ़ाया भी आपको पहले। तो एनपीसीआई के बारे में अभी थोड़ी सी पहले चर्चा कर लेते हैं कि एनपीसीआई क्या है, फिर आगे की और बात करेंगे। तो National Payment Corporation of India ये एक अम्ब्रेला बॉडी, एक छाता संगठन हम लोग को देखने को मिलती है, जो कि रिटेल पेमेंट्स जितने भी होते हैं, रिटेल पेमेंट्स जैसे कि हम लोग को वो पीओएस मशीन देखने को मिलती है, राइट, हम लोग जब जाते हैं शॉपिंग वगैरह करने तो उसमें वो कार्ड वाली जो मशीन होती है, तो ये सब पूरी जो चीजें होती हैं उसको ऑपरेट करने का काम National Payment Corporation of India का हम लोग को देखने को मिलता है। इस ऑर्गेनाइजेशन को अगर पूछ लिया जाए किसके द्वारा एस्टैब्लिश किया गया था, तो आरबीआई आपको ध्यान में रखना है, और इंडियन बैंक एसोसिएशन के साथ मिलकर आरबीआई ने इसे एस्टैब्लिश किया। इसके प्रोविजन हम लोग को Payments and Settlement Systems Act 2007 के अंडर देखने को मिलते हैं। प्रेजेंटली एनपीसीआई जो है उसे 10 मेजर प्रमोटर बैंक जो है वो प्रमोट करते हैं, तो ये वाली चीज आपको थोड़ी सी पता होनी चाहिए, आइडिया होना चाहिए। और एनपीसीआई जो है वो क्या-क्या पेमेंट सिस्टम को ऑपरेट करती है, तो एक जनरल सा बस आइडिया होना चाहिए, इसमें पूरा रटने की जरूरत नहीं है। नेशनल फाइनेंशियल फाइनेंशियल स्विच हो गया, आईएमपीएस जिसके थ्रू आप पेमेंट करते हैं, immediate payment system, right, RuPay cards, affiliate RuPay cards, debit card और प्रीपेड कार्ड जो कि बैंक्स के द्वारा इशू किए जाते हैं, और को ब्रांडेड क्रेडिट कार्ड जो कि एनबीएफसी और दूसरी बैंक की एंटिटी जो आरबीआई के द्वारा अप्रूव्ड है उसके द्वारा इशू की जाती है, तो उसको बेसिकली ऑपरेट करती है ये एनपीसीआई, राइट, ये सब चीजों को। और इसके अलावा national automatic clearing house, Aadhaar enabled payment system, operation of cheque truncation system, तो ये सब चीजों को ऑपरेट करती है एनपीसीआई। एनपीसीआई के प्रोडक्ट क्या है? रूपे इसका प्रोडक्ट हम लोग को देखने को मिलता है। नेशनल कॉमन मोबिलिटी कार्ड, यानी कि वो ट्रैवलिंग के लिए दिल्ली के द्वारा जो लॉन्च किया गया था, आपको शायद पता होगा। Bharat interface for money, Bhim app, right, जिसको हम लोग बोलते हैं यूपीआई, ये भी प्रोडक्ट है एनपीसीआई का। भारत बिल पेमेंट सिस्टम, तो ये कुछ प्रोडक्ट हैं। ये प्रोडक्ट से रिलेटेड चीज आपसे पूछी जा सकती है, तो ये थोड़ा सा ध्यान में रखना, ठीक है। इसके अलावा आपको बता दें गाइस कि <clears throat> मार्च 2020 में ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने तक कह दिया था कि रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने एक्चुअली बैन करने की बात करी थी फाइनेंस कंपनीज को, बैंक को कहा था कि क्रिप्टो करेंसी जो है उसका उपयोग नहीं किया जाए, कोई भी बैंक जो है वो क्रिप्टो करेंसी में पेमेंट नहीं लेगी और अगर लेगी तो आरबीआई उसके लिए रिस्पॉन्सिबल नहीं है। तो ये चीज आरबीआई ने इशू करी थी 2018 में। इस चीज को, इस डायरेक्शन को जो है वो ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने रद्द कर दिया था और कहा था कि क्रिप्टो करेंसी को अलाउ किया जाए, क्रिप्टो करेंसी के ऊपर बैन नहीं लगाया जाए। तो ये चीज हम लोग को देखने को मिली थी। और आपको बता दें कि एनपीसीआई एनपीसीआई ने ब्लॉक नहीं किया है ट्रेड्स को, क्योंकि हुआ यह था कि ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट के जजमेंट के बाद आरबीआई जो है वो कोई फर्दर डायरेक्शन नहीं दिया आरबीआई ने, यानी कि आरबीआई ने इस पर कोई फिर रिप्लाई नहीं किया। मतलब कि ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने जो चीज कही है कि इसके ट्रेड को कंटिन्यू रखा जाए क्रिप्टो करेंसी के, तो फिर उसी चीज का पालन करते हुए एनपीसीआई ने जो है उसको ब्लॉक नहीं किया, राइट, इसके ट्रेड को। क्रिप्टो करेंसी क्या है ये वाली चीज तो आपको ऑलरेडी पता ही है, बट थ्योरी आप देख लो जिसको आप लिख पाओ मेंस में। तो ये ऐसी करेंसी होती है जो डिजिटल करेंसी हम लोग को देखने को मिलती है, क्रिप्टो करेंसी। इसकी इंक्रिप्शन टेक्निक्स के लिए जानी जाती है, काफी इंक्रिप्टेड इसमें हम लोग को टेक्नोलॉजी देखने को मिलती है, इंक्रिप्शन की टेक्नोलॉजी देखने को मिलती है, जो कि डेटा को सिक्योर करके रखती है, यानी कि ट्रांजैक्शन डिटेल्स को सिक्योर करके रखती है, राइट। और जो करेंसी की जो यूनिट्स है उसको जनरेट, उसका जो जनरेशन होता है उसको रेगुलेट करने के लिए ये इंक्रिप्शन टेक्निक का उपयोग किया जाता है। फर्दर जो भी फंड्स का ट्रांसफर हो रहा है एक अकाउंट से दूसरे अकाउंट में, उसको वेरीफाई करने के लिए इस इंक्रिप्शन टेक्निक का उपयोग किया जाता है। बिना किसी सेंट्रल बैंक के, यानी कि बिना किसी रेगुलेटरी बॉडी या अथॉरिटी के ये ऑपरेट करने की इसकी क्षमता हम लोग को देखने को मिलती है। ये ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी के ऊपर काम करती है, ये चीज बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान में रखिएगा, राइट। एग्जाम्पल के तौर पर आप बिटकॉइन मेंशन कर सकते हो, इथीरियम मेंशन कर सकते हो, राइट। और इसकी डिमांड हम लोग को क्यों देखने को मिलती है, तो जो भी पैसा ट्रांसफर होता है दो पार्टीज के बीच में, वो बिना किसी थर्ड पार्टी के रिक्वायरमेंट के हो जाता है। जैसे कि मैं अगर अपने बैंक के अकाउंट से, एसबीआई के अकाउंट से अपने फ्रेंड के एसबीआई अकाउंट या किसी भी अकाउंट पे अगर ट्रांसफर करता हूं पैसा, तो मैं जो पैसा ट्रांसफर कर रहा हूं उसके लिए जो रेगुलेटरी अथॉरिटी है वो कौन सी है, एसबीआई।
मेरा, मेरी जो, मेरा जो कमांड है वो एसबीआई को जाता है और एसबीआई फिर फर्दर अप्रूव करके कमांड जो है वो फॉरवर्ड करती है। तो ये वाली चीज हम लोग को देखने को मिलती है, यानी कि बीच में जो रेगुलेटरी अथॉरिटी है, बॉडी है, वो क्या है, एसबीआई, और उसके ऊपर आरबीआई हमारी सेंट्रल बैंक हम लोग को देखने को मिलती है। तो ऐसी कोई थर्ड पार्टी की रिक्वायरमेंट नहीं होती है फंड्स के ट्रांसफर के लिए, राइट। जैसे कि क्रेडिट, डेबिट कार्ड या बैंक्स हम लोग को देखने को मिलते हैं। ये चीपर ऑल्टरनेटिव है, सस्ता हम लोग को ऑल्टरनेटिव देखने को मिलता है दूसरे ऑनलाइन ट्रांज-, जो ट्रांजेक्शन्स वगैरह जो होते हैं उनके कंपैरिजन में। इसकी पेमेंट जो होती है वो काफी सेफ और सिक्योर रहती है और इवन एनोनिमिटी का लेवल जो है ये प्रोवाइड कराती है, यानी कि बिना सामने वाले की प्रोफाइल जाने, बिना उसका अकाउंट जाने जो है वो पैसे का ट्रांसफर जो है वो किया जा सकता है कोड्स पर। यानी कि सामने वाला व्यक्ति किसी को, जैसे, जैसे होता है ना कि क्यूआर कोड हमारे पास आज की डेट में वॉलेट के लिए देखने को मिलता है कि आप क्यूआर कोड को स्कैन करो और पेमेंट कर दो, या यूपीआई आईडी जो होती है हम लोग को देखने को मिलती है तो उसके थ्रू पेमेंट जो है वो की जा सकती है। बट इसमें सिर्फ आईडी होती है और आईडी के थ्रू जो है वो किसी की पहचान नहीं की जा सकती। जैसे कि आप यूपीआई आईडी पे डालते हो पूरी डिटेल्स वगैरह, तो यूपीआई आईडी के थ्रू जो है वो सामने पता लग जाता है कि सामने आप किसको जो है वो पैसे ट्रांसफर कर रहे हो, राइट। आ जाता है ना, पॉपअप हो जाता है। यहाँ पर कुछ ऐसा फंडा नहीं है, इसलिए तो हैकर्स वगैरह जितने भी हैं वो इसका उपयोग करते हैं एनोनिमिटी के कारण और सिक्योर के कारण, और उनको पता है कि इसके थ्रू कोई उन्हें ट्रैक नहीं कर पाएगा, राइट, बिटकॉइन के थ्रू स्पेशली। और मॉडर्न क्रिप्टो करेंसी सिस्टम जो है उसके थ्रू यूजर जो है वो वॉलेट या अकाउंट का उनका एड्रेस जो होता है उसको पब्लिक की या फिर प्राइवेट की के थ्रू एक्सेस कर सकते हैं, पब्लिक की या प्राइवेट की के थ्रू एक्सेस कर सकते हैं। जैसे आज की डेट में जो, अ, क्रिप्टो करेंसी सिस्टम के अंदर हम लोग को वॉलेट्स देखने को मिल रहा है, राइट। प्राइवेट की जो होती है वो सिर्फ और सिर्फ वॉलेट के ओनर के पास ही रहती है, राइट। उसके अकाउंट को एक्सेस करने के लिए की उसके पास होती है और बाकी एक पब्लिक की जो होती है वो जो है वो पब्लिकली दे सकता है, राइट, पैसे अमाउंट को ट्रांसफर करने के लिए कि यार ये है, ये मेरी की है, इसके थ्रू आप पैसे जो है वो ट्रांसफर करो, राइट, इस की पर। तो इस प्रकार से होता है बात। जैसे कि हैकर क्या करते हैं, हैकर जो है वो सामने वाले व्यक्ति को ईमेल भेजते हैं कि इस पर्टिकुलर वॉलेट पर किसके, अ, मतलब क्रिप्टो करेंसी के बिटकॉइन के वॉलेट पर पैसे ट्रांसफर कर दो, ये वॉलेट नंबर है या वॉलेट आईडी है, ऐसे करके भेज देते हैं। और जैसे ही आप ट्रांसफर करोगे, आ, जो है वो मैं आपको, आ, आ, मतलब आपके सिस्टम पे जो भी मैंने हैक किया होगा उसको मैं हटा दूंगा, वायरस को हटा दूंगा, जो भी एक्स वाई जी होता है ना, इस तरह की चीजें होती हैं, ऐसी डिमांड जो है वो कर, कर दी जाती है। और फंड ट्रांसफर जो होते हैं उसमें जो फीस जो होती है वो भी काफी कम लगती है एज कंपेयर टू आज की डेट में हम लोग जो उपयोग करते हैं बैंकिंग सिस्टम का उसके कंपैरिजन में। तो ये वाली बात यहाँ पर बताई गई है। अब इसके कुछ डिसएडवांटेज, कुछ नुकसान इसके हम लोग को देखने को मिलते हैं। ऑलमोस्ट हिडन नेचर हम लोग को क्रिप्टो करेंसी ट्रांजेक्शन का देखने को मिलता है। इसी के कारण इलीगल एक्टिविटीज होती है, जैसे मैंने आपको समझाया, जैसे कि मनी लॉन्ड्रिंग हो गई, टैक्स इवेजन हो गया, टेरर फाइनेंसिंग भी जो होती है वो बिटकॉइन के थ्रू होती है। पेमेंट इरिवर्सिबल नहीं होता, यानी कि रिफंड <laughs> नहीं होते, राइट। तो ये वाली चीज हम लोग को देखने को मिलती है।
और क्रिप्टो करेंसी जो होती है वो हर जगह एक्सेप्ट नहीं होती, ये लिमिटेड हम लोग को देखने को मिलती है हर जगह पर, राइट। तो एक चिंता वाली बात हम लोग को ये देखने को मिलती है बिटकॉइन को लेकर स्पेशली। जैसे कि आपको पता होगा इसकी बिटकॉइन के प्राइसेस जो है वो बढ़ते हैं, जैसे कि शेयर मार्केट में हम लोग को देखने को मिलता है प्राइस अप डाउन होते हैं, वैसे ही बिटकॉइन में भी ये वाला सिनेरियो है। तो मार्केट प्राइस के आधार पर उसका जो बिटकॉइन को प्रोड्यूस करने की जो कॉस्ट होती है, प्राइस जो होती है, वो हम लोग को देखने को मिलती है। तो ऐसा रिसर्चर्स ने जो है वाली चीज बताई है। तो इसलिए ये जो बिटकॉइन जो है वो इसमें हम लोग को फ्लक्चुएशन इसके प्राइस में देखने को मिलता है, तो जो कि काफी ज्यादा रिस्की है। और जैसे कि कई बार आपने जैसे कि बिटकॉइन में, जैसे अगर आप बाई चांस एग्जांपल के तौर पे मान लेते हैं कि आप जैसे बिटकॉइन पे अगर ट्रेड करना चाहते हो तो बिटकॉइन की जैसे कि आज की रेट में तो वैसे बोला जाता है कि अगर आज से दो साल पहले जिन लोगों ने बिटकॉइन पे इन्वेस्टमेंट किया था आज की रेट में वो करोड़पति अरबपति बन चुके हैं, क्योंकि इतना बड़ा जो है वो बिटकॉइन का हम लोग को देखने को मिला कि यानी कि एकदम से ग्रोथ हो गई तेजी से। तो रिस्क यही है, अब ग्रोथ हो रही है, अब ये नहीं पता कि कितना बढ़ता जाएगा बढ़ता जाएगा, एकदम से जिस दिन गिरेगा तो उस दिन सबके सब लोग जो है वो रोड पे आ जाएंगे, राइट। जिन्होंने जितना भी इन्वेस्टमेंट किया होगा सब खत्म हो जाएगा। और दूसरी बात, हर जगह बिटकॉइन तो चलता है नहीं, ये, ये भी एक बड़ी, बड़ा इसका लिमिटेशन हम लोग को देखने को मिलता है, राइट। तो ये था पूरा ओवरऑल टॉपिक, होपफुली आपको अच्छे से पूरी चीज क्लियर हो गई होगी। अब नेक्स्ट टॉपिक की तरफ आगे बढ़ते हैं। क्या है ये मॉडल इंश्योरेंस विलेज, तो क्या है ये, इसको हम लोग समझते हैं। Insurance regulatory and development authority of India I R D A I, ये एक कंसेप्ट लेकर आई है मॉडल इंश्योरेंस विलेज का। क्वेश्चन आ सकता है मॉडल इंश्योरेंस विलेज का कंसेप्ट किसके द्वारा लाया गया, I R D A I, ध्यान में रखिएगा। तो देखिए, इंश्योरेंस ज्यादा से ज्यादा रूरल एरियाज में हो, गांव क्षेत्र में ज्यादा से ज्यादा लोग अपना इंश्योरेंस करवाएं, इस चीज के लिए ये मॉडल लाया गया है। इकोनॉमिक सर्वे 2020 और 21 के अकॉर्डिंग इंडिया के अंदर इंश्योरेंस पेनिट्रेशन यानी कि जितने लोग इंश्योरेंस की सुविधा लेते हैं वो मात्र और मात्र बताया गया कि two point seven पर सेवन वन परसेंट था 2001 में, राइट। और इसमें इंक्रीज जो हुआ है ये बहुत ही कम हुआ है, बहुत ही कम इसमें इंक्रीमेंट हम लोग को देखने को मिला है, वृद्धि जो है वो बहुत ही कम हुई है, मात्र 2019 में 3.76% की बताई गई है। ग्लोबल एवरेज जो है वो 7.23% का है पूरे दुनिया भर में, राइट। क्योंकि हमारे यहाँ इंश्योरेंस का कल्चर नहीं है, लोग इंश्योरेंस नहीं कराते। बट गाइस जैसे आप लोग हो, होपफुली आपके फैमिली मेंबर्स का आपने इंश्योरेंस करा लिया होगा, specially medical insurance, health insurance होता है वो तो डेफिनेटली करवाना ही चाहिए सभी लोगों को, राइट। हेल्थ इंश्योरेंस बहुत सही चीज होती है, राइट, क्योंकि वो इमरजेंसी के समय पे, अभी तो ऐसा लगता है कि यार फालतू में क्यों पैसा इन्वेस्ट कर रहे हैं, बट कभी भी इमरजेंसी जब आती है ना तो वो बहुत मतलब एक ऐसा रोल प्ले करती है कि आप सिक्योर हो जाते हो। तो को-, कोशिश करना अगर आपके फैमिली मेंबर्स का, मम्मी पापा का अगर इंश्योरेंस नहीं हो तो उनके बर्थडे पर गिफ्ट दे देना इंश्योरेंस का, राइट।
कर सकते हो आप इस प्रकार से कंट्रीब्यूट अपनी फैमिली को खुश करने के लिए, क्योंकि बहुत सही चीज़ होती है इंश्योरेंस। और आप तो पढ़ लिख रहे हो, आपको तो पता है, सिविल सर्विसेज की तैयारी कर रहे हो कि इंश्योरेंस कितना जो है वो इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है, राइट। तो इंश्योरेंस बहुत सही चीज़ है। और, और इवन पता है हमारे यहाँ तो स्ट्रिक्ट रूल नहीं है, बट दूसरी कंट्री में स्ट्रिक्ट रूल है कि लोगों का इंश्योरेंस होना मैंडेटरी है, करवाना ही है उनको। जैसे गाड़ी का इंश्योरेंस हमारे यहाँ रहता है ना कि पुलिस चालान कर देती है गाड़ी का इंश्योरेंस नहीं है तो, वैसे ही वहां पर भी लोग का इंश्योरेंस नहीं होता तो चालान हो जाता है, राइट, मैंडेटरी होता है। तो पार्लियामेंट ने पास किया था इंश्योरेंस अमेंडमेंट बिल 2021 को, जिसके थ्रू फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट की लिमिट जो है इंश्योरेंस सेक्टर में 74% कर दी गई है 49% से। Point to be noted prelims में आएगा, राइट। अब कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट की बात करें, जैसे कि ये जो कंसेप्ट है मॉडल इंश्योरेंस विलेज को लेकर, तो ये क्या है? तो ये आइडिया बेसिकली ऑफर करता है कॉम्प्रिहेंसिव इंश्योरेंस प्रोटेक्शन सभी मेजर इंश्योरेबल रिस्क के गांव वाले लोगों को, राइट, और बहुत ही सस्ते रेट में और सब्सिडाइज रेट में उनको इंश्योरेंस सर्विस प्रोवाइड कराने को लेकर ये मॉडल है। क्योंकि रूरल एरियाज के लिए, गांव के लिए तो ऑब्वियस ही बात है कि गांव में इंश्योरेंस ज्यादा से ज्यादा लोग करवाएं, तो उस चीज को प्रमोट करने का ये मॉडल है। पहला पॉइंट तो ये आप ध्यान में रखिए, रखिएगा। इसमें प्रीमियम अफोर्डेबल बनाने के लिए फाइनेंशियल सपोर्ट की आवश्यकता है, राइट। ये नाबार्ड जो है वो फाइनेंशियल सपोर्ट प्रोवाइड करा सकती है, और भी दूसरे इंस्टीट्यूशन है, इवन कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी के फंड्स जो है वो निकाल कर यहाँ पर लगाए जा सकते हैं, सरकार सपोर्ट कर सकती है, और इसके अलावा री इंश्योरेंस कंपनी वगैरह जो होती हैं उनसे भी सपोर्ट मिल सकता है, राइट। तो ये वाली चीज यहाँ पर बताई जा रही है। इसके अलावा मिनिमम 500 विलेज में ये इंप्लीमेंट किया जाएगा अलग अलग डिस्ट्रिक्ट के हमारी कंट्री में, मतलब एक साल में, और फिर बढ़ाकर इसे दो सालों के अंदर अंदर हजार विलेजेस तक इसकी सुविधा प्रोवाइड की जाएगी। और बताया गया कि इस चीज को सक्सेसफुल बनाने के लिए, इस मॉडल को सक्सेसफुल बनाने के लिए, इस कंसेप्ट को सक्सेसफुल बनाने के लिए यहां पर कहा गया कि सभी जितनी भी जनरल इंश्योरेंस कंपनी है, री इंश्योरेंस कंपनी है, जो जिस, जिनका ऑफिस इंडिया के अंदर है, तो उन्हें इन्वॉल्व होना पड़ेगा इस कंसेप्ट के लिए, यानी कि उन्हें इंश्योरेंस अपना प्रोवाइड कराना पड़ेगा इन, इस कंसेप्ट के तहत। अब देखिए किस टाइप के इंश्योरेंस देने की यहां पर बात की जा रही है। तो जो हम लोग को वेदर इंडेक्स प्रोडक्ट देखने को मिलता है, मौसम सूचकांक उत्पाद जो हम लोग को देखने को मिलता है, या बात कर लें हाइब्रिड प्रोडक्ट की, हाइब्रिड उत्पाद की, जिसमें मौसम सूचकांक उत्पाद भी शामिल होता है, यानी कि हाइब्रिड प्रोडक्ट के अंदर वेदर इंडेक्स भी शामिल किया जाता है, राइट। और ऐसी काफी सारी फसलें जिन्हें प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना के तहत बीमा सुरक्षा प्राप्त नहीं है, उनके लिए बेसिकली बीमा सुरक्षा प्रोवाइड कराने को लेकर ऑफर किया गया है मॉडल इंश्योरेंस विलेज के अंदर। मतलब कि प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना के थ्रू जो क्रॉप इंश्योरेंस, जिन जिन क्रॉप्स का इंश्योरेंस कवर्ड नहीं है, उन क्रॉप्स को यहां पर ऐड किया गया है कि उन क्रॉप्स के लिए इंश्योरेंस ऑफर किया जाएगा। फसलों के लिए किया जाएगा, लाइव स्टॉक पशुधन के लिए, किसानों के लिए। अब खेत की व्यापक आवश्यकताएं जो भी नीड्स होती हैं, राइट, जैसे कि फार्म इंप्लीमेंट्स वगैरह जो होते हैं, राइट, जैसे कि ट्रैक्टर हो गया, कुछ कुछ और दूसरी चीजें हो गई, राइट, फार्मिंग में जो उपयोग में ली जाती, तो उनके लिए इंश्योरेंस प्रोवाइड करने की बात की जा रही है। उसके लिए एक फ्लेक्सिबल फार्म इंश्योरेंस पैकेज यहाँ पर इन्होंने रखा है। फिर इसके अलावा जो हाई वैल्यू एग्रीकल्चर जो होता है, उच्च मूल्य कृषि जो होती है, राइट, कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग जो हमें देखने को मिलती है, कॉर्पोरेट फार्मिंग कम्युनिटी हम लोग को देखने को मिलती है, राइट, तो उनकी अलग अलग नीड्स के अकॉर्डिंग, राइट, उनकी जरूरतों को पूरा करने के लिए सेपरेट प्रोडक्ट्स भी इसमें रखे गए हैं उनकी नीड्स को देखते हुए। और कभी भी कोई आपदा आती है, किसी प्रकार की नेचुरल कैटेस्ट्रॉफीज, डिजास्टर वगैरह किसी प्रकार का हम लोग को देखने को मिलता है, तो उसके कारण जो जोखिम उत्पन्न होते हैं, यानी कि आने वाले समय में कुछ डिजास्टर हो गया, फ्लड आ गया या ड्रॉट हो गया, कुछ भी हो सकता है, राइट, खेती में, तो उसको कवर करने के लिए पहले से पैरामेट्रिक मौसम सूचकांक, पैरामेट्रिक वेदर इंडेक्सेस के आधार पर स्टेट्स को बड़े स्तर पर बीमा कवर करने की पेशकश की जा रही है। तो ये वाली चीज हम लोग को देखने को मिल रही है, यानी कि डिजास्टर से रिलेटेड इंश्योरेंस भी कवर हो जाएगा यहाँ पर। इससे रिलेटेड क्या चैलेंजेस हम लोग को देखने को मिल रहा है, तो रूरल एरियाज में बीमा के प्रसार में चुनौतियां सामने जो आ रही हैं वो क्या-क्या हैं। जागरूकता की कमी, अवेयरनेस नहीं है लोगों के बीच में, बीमा उत्पादों का सीमित विकल्प, लिमिटेड चॉइस हम लोग को इंश्योरेंस प्रोडक्ट्स की देखने को मिल रही है, यानी कि काफी कम प्रोडक्ट जो है वो हम लोग को इसमें देखने को मिल रहा है। पीपल फ्रेंडली हम लोग को इसमें नहीं देखने को मिलती, यानी कि लोगों के अनुकूल और पारदर्शी दावा निपटान तंत्रों की अनुपस्थिति, यानी कि जो ट्रांसपेरेंट क्लेम सेटलमेंट का मैकेनिज्म है वो एब्सेंट है। मतलब कि अगर लोग अपना प्रीमियम भी दे रहे हैं इंश्योरेंस के लिए, तो ये गारंटी नहीं है कि प्रीमियम देने के बाद जो है वो उनको जो है वो क्लेम मिल जाए, राइट। क्या पता इंश्योरेंस कंपनी कुछ जो है वो कुछ प्रोविजन वगैरह लगा दें, कुछ, क्योंकि कुछ कुछ चीजें होती है ना उनके टर्म्स एंड कंडीशन में, कुछ ऐसी चीज लगाकर जो है वो नुकसान कर दें सामने वाले व्यक्ति का। तो इसलिए कहीं से भी जब भी, भी इंश्योरेंस लो, ये सुनिश्चित कर लो कि वो कंपनी जो है वो टॉप रेटेड है कि नहीं, राइट। क्योंकि मेरे साथ भी एक बार ऐसी ही लफड़ा हो गया था, कुछ समय पहले की बात है, तो यही एक हुआ था, बजाज इंश्योरेंस कंपनी के थ्रू मेरे पास कॉल आया था कि आप जो है आप जो है वो इंश्योरेंस करवा लीजिए। तो मैंने उस समय उनका ऑफर अच्छा था, तो उसके थ्रू मैंने देखा कि हाँ यार पैसे भी कम लग रहे हैं, चलो इंश्योरेंस करवा लो। मम्मी का ही था, मेडिकल इंश्योरेंस करवाया था मैंने। तो फिर हुआ ये कि जो वो कंपनी जो थी उसका जब रिन्यूअल टाइम आया, यानी कि एक साल के बाद रिन्यू करना रहता है ना, मैं परेशान हो गया उनको कॉल कर करके, कॉल कर करके, ना कोई जवाब दे रहा ना कोई वो कर रहा, और बिल्कुल मेरी लास्ट डेट निकल गई। तो उसके बाद फिर मैंने इनको कांटेक्ट किया, अपने नेशनल कंज्यूमर हेल्पलाइन फोरम को कांटेक्ट किया टोल फ्री नंबर पर, और उनको पूरी शिकायत वहां पर दर्ज करी, अपनी ईमेल आईडीज वगैरह उनको बताई कि मैंने ईमेल वगैरह भी किए थे बट वो कोई रिस्पॉन्ड नहीं कर रहे हैं, तो मेरा तो ये लैप्स हो जाएगा। तो फिर ये बात बढ़िया हुई कि उन्होंने मुझे जो है वो तुरंत इस पर रिस्पॉन्ड किया इस चीज़ पर, और बजाज वालों को कॉल आया और उन्होंने बोला कि हमने वो वाली स्कीम बंद कर दी है। मतलब कि यार आपने मतलब एक साल जो मैंने प्रीमियम भरा उसका कोई मत-, मतलब ही नहीं निकला किसी तरीके का। फिर मैंने फिर आदित्य बिरला को जो ऑप्ट किया, मैंने कहा चलो यार वही हेल्थ इंश्योरेंस लेते हैं उसका, क्योंकि उसकी रिपोर्ट तीन चार लोगों से सुनी कि अच्छी है, तो फिर वही, वही वाला ले लिया। तो इसलिए कभी भी इंश्योरेंस वगैरह लो तो ये चीज़ देखना बहुत ज़रूरी होता है कि वो कंपनी का जो है वो बैकग्राउंड कैसा है। अपन ने तो सिर्फ फ़ोन पे बात करी थी, प्राइस थोड़ा अच्छा लगा तो, तो ले लिया था, फालतू में बेजबरन में पैसे जो है वो लग गए। फिर उसके बाद फिर अब जो जहाँ पे पैसे इन्वेस्ट किए हैं वहाँ पे एक चीज़ तो अच्छी हो गई कि, अ, पंद्रह हज़ार समथिंग कुछ रुपए लगे थे, एक साल का प्रीमियम था उसका, तो करीब पाँच हज़ार रुपये तो अपन ने वसूल लिए। उसका पूरा फुल बॉडी का टेस्ट हुआ था मम्मी का, तो बढ़िया पाँच छः हज़ार रुपये, उसमें पाँच हज़ार आठ सौ रुपये समथिंग का फुल बॉडी टेस्ट था, तो वो, वो करवा लिया, तो वो उसका बढ़िया रहा थोड़ा सा। वो ऐसे ही होता है कि यार कुछ आपको अगर कुछ सर्विस वगैरह मिले तो समझ में आए कि हाँ यार जहाँ पर आप पैसा इन्वेस्ट कर रहे हो वो फ़ायदेमंद है कि नहीं, तभी तो चीज़ करनी चाहिए। वही मैं लोगों को समझाता हूँ कि जहाँ पर भी भली एजुकेशन सिस्टम में भी जहाँ पर भी पैसा आप लगा रहे हो, पहले ये सुनिश्चित कर लो कि सही है कि नहीं। लोग जो है वो कोचिंग में या कहीं पर भी किसी भी ऑनलाइन एजुकेशन इंस्टीट्यूशन में पैसा फंसा देते हैं, बाद में जब फिर क्लासेस देखते हैं तो मज़ा नहीं आता उनको। और मैं हमेशा बोलता हूँ कि कहीं पर भी जाओ पहले डेमो ले लो। जैसे कि मैं आपको अपने जितने भी पेड कोर्सेज हैं उसके लिए उसके डेमो आपको प्रोवाइड कराता हूँ कि आप डेमो देखो उसके बाद फिर ज्वाइन करो, राइट। तो वाली चीज़ है। और बाकी, अ, Environment का कोर्स जो है वो आपका शुरू हो गया है, कोर्स की भी बात कर लेते हैं। Environment का कोर्स शुरू हो गया है, नीचे डिस्क्रिप्शन पर उसकी लिंक है, जिन भी स्टूडेंट को जो है वो ज्वाइन करना है ज्वाइन कर लीजिए। पूरी की पूरी Environment की तैयारी आपकी करवाई जाएगी। तो जो स्टूडेंट 2021 में अपीयर हो रहे हैं प्लस 2022 का जिनका टारगेट है उनके लिए तो बेहतरीन है कोर्स, तो वो तो डेफिनेटली ज्वाइन करें, 2021 वाले भी ज्वाइन करें, राइट, दोनों के लिए है ये। अब देखिए वीक नेटवर्क है इंश्योरेंस फर्म्स का, हमारे पास नेटवर्क भी जो है वो काफ़ी वीक हम लोग को देखने को मिलता है, लिमिटेड ही ऑप्शंस है इंश्योरेंस के मामले में भी जो अच्छे हों, राइट। और कुछ ऐसे इश्यूज और चैलेंजेस हम लोग को देखने को मिलते हैं जो कि रूरल इंश्योरेंस बिजनेस की ग्रोथ को एडवांस करने में बाधा डालते हैं, राइट। तो ये वाली चीज़ हम लोग को देखने को मिलती है। और अब थोड़ी सी बात कर लेते हैं I R D A I के बारे में, भारतीय बीमा विनियामक और विकास प्राधिकरण, insurance regulatory and development authority of India. तो देखो किस कमेटी के रिकमेंडेशन पर I R D A I को जो है वो सेटअप किया गया था, कॉन्स्टिट्यूट किया गया था, तो मल्होत्रा कमेटी के आधार पर इसकी रिपोर्ट आई थी 1999 में, उसके आधार पर इसको एक ऑटोनॉमस बॉडी जो है वो बना दी गई जो कि इंश्योरेंस इंडस्ट्री को रेगुलेट करने पर का काम करती है और उसके डेवलपमेंट के लिए काम करती है। और फिर अप्रैल 2000 में, सन 2000 में इसको स्टैट्यूटरी बॉडी का दर्जा जो है वो दे दिया गया। तो ये वाली चीज आपको ध्यान में रखनी है, ठीक है। आप मुझे बताएं नीचे कमेंट बॉक्स में लिखकर कि स्टैट्यूटरी बॉडी और कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी में क्या डिफरेंस है। मैंने कई बार आपको बता चुका हूं। की ऑब्जेक्टिव्स क्या है I R D A I के, तो इसमें मेनली हम लोग को देखने को मिलता है कि इसमें प्रमोट किया जाता है कंपटीशन को कि ज्यादा से ज्यादा इंश्योरेंस कंपनी आए जिससे कि कंपटीशन बढ़े, जिससे कि कस्टमर को सेटिस्फैक्शन मिल सके, यानी कि कम प्राइस में जो है वो उनको इंश्योरेंस वगैरह मिल सके, बहुत अच्छी सर्विसेज मिल सके। क्योंकि ज्यादा अगर कंपनीज होंगी तो ऑब्वियस ही बात है कि कंपनीज अपने प्रॉफिट को एनहेंस करने के लिए कंपीट करेंगे, अच्छे से अच्छी सर्विस देने की कोशिश करेंगे, राइट। तो इसमें कंज्यूमर को चॉइस मिल सके, जैसा मैंने आपको बताया, कम प्रीमियम में जो है वो उनको अच्छी सर्विस मिल सके, जैसा मैंने आपको बताया, राइट। फाइनेंशियल सिक्योरिटी इंश्योर कर सके वो इंश्योरेंस मार्केट में। और आईआरडीआई का हेडक्वार्टर अगर पूछ लिया जाए आपसे कि कहां पर है, तो प्रीलिम्स में पूछा जा सकता है, वो हैदराबाद में है, आप थोड़ा सा ध्यान रखिएगा। अब मैंने आपको बीच में बताया था कि री इंश्योरेंस कंपनी के बारे में कि ये री इंश्योरेंस क्या होता है, यानी कि री इंश्योरेंस कंपनीज भी हम लोग को देखने को मिलती है। एक ऐसी प्रोसेस जहां पर एक कंपनी जो है वो सभी या कुछ पार्ट जो होता है रिस्क का वो अपने पास ले लेती है, और ये इंश्योरेंस कंपनी जो होती है वो ऐसी कंपनी को जो है वो चूज करती है, और उसके बिहाफ में इंश्योरेंस कंपनी जो है वो उन्हें, अ, अ, प्रीमियम पे करती है। अब देखो आसान भाषा में मैं आपको समझाता हूं। एक तो इंश्योरेंस कंपनी हो गई जो पब्लिक से डील कर रही है, पब्लिक से डील करके उनका इंश्योरेंस ले रही है, ठीक है। अब कभी-कभी क्या होता है कि इंश्योरेंस कंपनी को भी अब डर लगने लगता है कि अरे यार कहीं बड़ा नुकसान ना हो जाए, बड़ा घाटा ना हो जाए, तो इसके लिए कुछ ऐसी कंपनीज होती है री इंश्योरेंस वाली कि ऑलरेडी जिन, जिनका इंश्योरेंस इशू किया हुआ है, राइट, और उसका प्रीमियम पब्लिक जो दे रही है इंश्योरेंस कंपनी को, तो उसका कुछ रिस्क जो है वो दूसरी कंपनी अपने साथ शेयर कर लेती है। वो बोलती है कि चलो ठीक है, अगर कोई भी, अ, सामने वाला जैसे कि अगर क्लेम करता है तो उसका कुछ परसेंटेज जो है वो मैं भी दूंगा, और वो उसी शेयर के हिसाब से इनके बीच में डीलिंग होती है इंश्योरेंस कंपनी और री इंश्योरेंस कंपनी के बीच में। समझ में आया आपको? तो ये वाली चीज हम लोग को देखने को मिलती है, ठीक है। तो ये चीज है री इंश्योरेंस के बारे में जिसकी आपको जानकारी होनी चाहिए थी, और ये पूरा टॉपिक जिसमें हमने आईआरडीएआई के बारे में बात करी और काफी इंपॉर्टेंट चीजों के बारे में बात करी, स्पेशली मॉडल इंश्योरेंस विलेज, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इससे रिलेटेड क्वेश्चन बन सकता है, राइट। अब प्रीलिम्स की प्रैक्टिस करवा देते हैं आपकी, आइए बताइए इसका क्या होगा correct answer. Agriculture and process food product export development authority से रिलेटेड ये टॉपिक है। ये वाला जो टॉपिक है ये कई बार न्यूज में देखा जा चुका है। तो ये एस्टेब्लिश की गई है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के द्वारा agricultural and process food products export development authority act 1985 के तहत। ये किस मिनिस्ट्री के अंदर आती है? तो रूरल डेवलपमेंट मिनिस्ट्री के अंदर आती है क्या। और बताया गया कि जो चीनी है, चीनी शुगर, तो इसके इंपोर्ट को मॉनिटर करने की भी रिस्पॉन्सिबिलिटी इसको दी हुई है। तो बताओ इनमें से क्या होगा करेक्ट आंसर। और आज एक ही क्वेश्चन था तो करेक्ट आंसर है आपका डी। डी जो है वो आपका करेक्ट है। क्यों करेक्ट है आप देखो, पढ़ो ध्यान से क्वेश्चन, इनकरेक्ट स्टेटमेंट पूछा गया है, क्वेश्चन को पूरा पढ़ना है, राइट, हम लोग को। तो अब आपको आंसर मिल गया होगा कि क्यों डी जो है वो इसका करेक्ट आंसर है, ठीक है। और लेक्चर अपना खत्म होता है। UPSC 2021 की तैयारी कर रहे हैं तो डेफिनेटली इस कोर्स को ज्वाइन कीजिए, ये टेस्ट सीरीज को, बेसिकली टेस्ट सीरीज को।
टोटल 25 टेस्ट हैं और हर एक टेस्ट 100 क्वेश्चन का है, राइट। 15 subject wise question, subject wise test होंगे आपके, 10 फुल लेंथ टेस्ट होंगे, तो ऐसे करके टोटल 25 टेस्ट हैं। इंग्लिश हिंदी दोनों में टेस्ट हैं, हर एक टेस्ट का डिटेल सोल्यूशन आपको दिया जा रहा है। खास बात यह है कि इस टेस्ट के शेड्यूल के अकॉर्डिंग अगर आप अपनी तैयारी करेंगे तो आप पूरा का पूरा सिलेबस जो है वो टारगेटेड तरीके से कंप्लीट कर पाएंगे और अपने आप को टेस्ट भी कर पाएंगे टेस्ट देकर। तो ये इसकी खासियत है। और सी सेट का कोर्स आपके लिए अवेलेबल है। सी सेट अगर आपका कमजोर है तो आप इस कोर्स को ज्वाइन कर सकते हैं। एंशिएंट, मेडिवियल और मॉडर्न इंडियन हिस्ट्री का कोर्स पूरा कंप्लीट कोर्स है ये हिस्ट्री का, इसको आप ज्वाइन कर सकते हैं। सोशियोलॉजी अगर आपका ऑप्शनल है तो ऐसी एक्सपर्ट फैकल्टी सोशियोलॉजी को आपका कवर करवा रही है जिन्होंने यूपीएससी में रैंक 5 जो है वो एक स्टूडेंट को बिठाकर करवाई, उन्होंने स्टूडेंट की रैंक 5 आई है, जीरो से उनकी तैयारी सोशियोलॉजी की करवाई उन्होंने। अगर ऑप्शनल आप सोशियोलॉजी लेना चाहते हो, आपका ऑलरेडी सोशियोलॉजी ऑप्शनल है, तो ये वाली क्लास जरूर अटेंड कीजिएगा, ठीक है। इसके अलावा अपना current affairs का पेड पैकेज है एक, जिसमें आप जो डेली लेक्चर्स देखते हैं उसकी आपको पीडीएफ मिल जाती है, आपको नोट्स बनाने की जरूरत नहीं पड़ती, हैंड रिटन नोट्स बनाने की बार बार तकलीफ लेने की आपको जरूरत नहीं पड़ती, इससे आपका टाइम बचता है। क्योंकि मुझे स्टूडेंट्स बोलते हैं कि सर हमारा बहुत टाइम जा रहा है, मैंने कहा वो तो जाएगा ही, क्योंकि नोट्स में आप इतना टाइम वेस्ट करो, थोड़ा स्मार्ट स्टडी करो। आपके लिए फैसिलिटी जो दे रहे हैं वो फैसिलिटी को अवेल करो ना। मात्र हंड्रेड रुपीज पर मंथ की फीस में, इतने कम फीस में जो मैं कोर्सेज लेकर आता हूँ वो आपको कहीं नहीं मिलेंगे, और जो क्वालिटी मैं प्रोवाइड कराता हूँ वो तो कहीं मिलने ही नहीं वाली है। और डेली लेक्चर्स की इसमें आपको पीडीएफ मिलती है, हैंड आउट नोट्स में आपको प्रोवाइड कराता हूँ, वीकली कंपाइलेशन आपको दिया जाता है पीडीएफ का रिवीजन के लिए, और आपको मंथली मैगजीन दी जाती है मात्र हंड्रेड रुपीज पर मंथ की फीस में। एक ऑफर भी है जिस ऑफर को आप ले सकते हैं। और बाकी अगर आपको current affairs के क्वेश्चंस की एमसीक्यू प्रैक्टिस करनी है, राइट, तो वो फैसिलिटी भी आपके लिए अवेलेबल है। और कोर्स को ज्वाइन करने में कोई समस्या आती है तो nine seven one three अट्ठाईस अट्ठाईस अड़तीस two eight two eight three eight मेरा पर्सनल नंबर है। व्हाट्सएप के थ्रू, टेलीग्राम के थ्रू या एसएमएस के थ्रू आप मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं। मेरा रिप्लाई आपके पास विद इन 24 आवर्स आ जाएगा। तो चलिए अब मिलेंगे नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए bye, take care, have a great day ahead, tata. Hello guys, welcome to current affairs for UPSC, PSC, IAS. Guys, अगर आप यूपीएससी सिविल सर्विसेज की तैयारी कर रहे हैं या किसी भी स्टेट सिविल सर्विसेज एग्जामिनेशन की तैयारी कर रहे हैं तो बिल्कुल सही जगह पर आप आए हैं। यहां पर सभी सोर्सेस से न्यूज को कवर किया जाता है, जैसे कि the Hindu, Indian Express, Times of India, Live Mint जैसे जो न्यूज़पेपर्स होते हैं उनकी न्यूज को कवर किया जाता है। पीआईबी की रिपोर्ट्स को डिस्कस करते हैं, राज्यसभा टेलीविजन में जो भी इंपॉर्टेंट डिबेट्स डिस्कशन आती हैं उनको लेक्चर के दौरान कवर किया जाता है। Even EPW, down to earth योजना जैसी जो मैगजीन्स होती हैं उनके आर्टिकल्स को भी कवर करते हैं। तो आप डेली रेगुलर अगर क्लासेस को अटेंड करेंगे, रिलीजियसली क्लासेस को फॉलो करेंगे तो आपको 100% गारंटी सक्सेस मिलेगी और आपका 100% गारंटी सिलेक्शन होगा। और 100% गारंटी सिलेक्शन का बाकायदा प्रूफ दिया जाता है, नीचे डिस्क्रिप्शन पर आपको प्रूफ्स मिल जाएंगे।
आप चेक कर सकते हैं कि previous year civil services examination में हमने जो टॉपिक्स कवर कराए थे उन्हीं से रिलेटेड क्वेश्चंस बने हैं। तो फटाफट चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो। इवन हम लोग काफी सारे हाई क्वालिटी जनरल स्टडीज के कोर्सेज भी ऑफर करते हैं, तो आने वाली स्लाइड्स में आपको कोर्सेज की डिटेल्स भी मिल जाएगी और हमारे दूसरे चैनल्स की इंफॉर्मेशन भी आपको प्रोवाइड करा, करा दी जाएगी आने वाले स्लाइड्स में। और गाइज नीचे डिस्क्रिप्शन पर टेलीग्राम के चैनल की लिंक भी आपको मिल जाएगी, आप उस चैनल को भी ज्वाइन कर सकते हैं। प्लस डिस्कशन ग्रुप भी है जहां पर काफी सारे सिविल सर्विसेज के एस्पिरेंट्स मौजूद हैं जो कि डेली बेसिस पर, अ, अपने जो भी डाउट्स वगैरह जो होते हैं उनको डिस्कस करते हैं, तो आप उसको ज्वाइन कर सकते हैं। तो फुल फोकस के साथ स्टार्ट करते हैं current affairs की क्लास को। बट बिफोर that ये कुछ कोर्सेज की डिटेल्स और हमारे चैनल्स की डिटेल्स हैं। आने वाले कल के ऑफिसर्स को मेरा नमस्कार। तो चलिए नाम के आगे आईएएस लगाने की तैयारी शुरू करते हैं। स्टार्ट करेंगे पेपर वन के पहले टॉपिक से। हम लोग डिस्कस कर रहे हैं यहाँ पर पुलियार समुदाय के बारे में, पुलियार कम्युनिटी के बारे में। यहाँ पर आपसे डायरेक्टली क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि ये कम्युनिटी कहाँ की है, तो प्रीलिम्स में ऐसा क्वेश्चन डायरेक्टली आ सकता है। तो आपको ध्यान में रखना है कि ये कम्युनिटी जो है वो केरला की और कर्नाटका की हम लोग को देखने को मिलती है, और हिस्टोरिकल पीरियड में तमिलनाडु की, और जिसे हम लोग, अ, तमिलाकम के नाम से जानते हैं, तो वहां की ये कम्युनिटी है। तो ये बेसिकली एरिया आप थोड़ा सा ध्यान में रखिएगा, साउथ की कम्युनिटी हम लोग को देखने को मिलती है पुलियार, इसे पुलाया, होलिया या फिर चेरामार भी जो है वो कहा जाता है। ये चीज आप थोड़ी सी ध्यान में रखिएगा। तो ये एक मेन सोशल ग्रुप हम लोग को केरला कर्नाटका का देखने को मिलता है, और हिस्ट-, हिस्ट्री में यानी कि पहले के समय पर तमिलनाडु पर भी ये ग्रुप जो है वो हम लोग को देखने को मिलता था। अब थोड़ी सी बात करते हैं इस ग्रुप के बारे में, जो कि और अगर डिटेल में कुछ चीज पूछ ली जाए इस कम्युनिटी से रिलेटेड तो आपको पता होना चाहिए। तो पुलायस जो है गाइस, ये म्यूजिक के लिए जाने जाते हैं, म्यूजिक के लिए, क्राफ्टमैनशिप के लिए, यानी कि संगीत के लिए, शिल्प कौशल के लिए, राइट, और कुछ डांसेस के लिए ये जाने जाते हैं। इनके डांसेस में हम लोग को देखने को मिलता है किस प्रकार के इनके डांसेस होते हैं। तो कोलम थुल्लाल, कोलम थुल्लाल आपको थोड़ा सा पता होना चाहिए। ये एक मुखौटा नृत्य हम लोग को देखने को मिलता है, मास्क डांस ही हम लोग को देखने को मिलता है, जो उनके झाड़ फूक अनुष्ठानों का हिस्सा होता है, यानी कि एक्सॉर्सिज्म रिचुअल्स जो होते हैं इस कम्युनिटी के, झाड़ फूक वाले वाले रिचुअल्स, यानी कि कोई बीमार है तो उसको झाड़ फूक कर के उसकी बीमारी ठीक करी, या वो भूत बाधा बोलते हैं ना हम लोग, भूत बाधा है तो झाड़ फूक कर रहे हैं, तो इस प्रकार के इनके रिचुअल्स होते हैं। तो उसमें भी एक डांस होता है जिसका नाम है कोलम थुल्ला। तो कोलम थुल्ला क्या है, अगर इस प्रकार से क्वेश्चन आ रहे हैं तो आप ध्यान में रखिएगा, ये डांस हम लोग को देखने को मिलता है कि इस कम्युनिटी का मेनली ये डांस है पुलायर, तो आप ये चीज थोड़ी सी ध्यान में रखिएगा। और एक और इनका डांस है जिसका नाम है मुड़ी अट्टम या फिर हेयर डांस जिसे हम लोग कहते हैं, राइट। तो ये वाली चीज भी आपको थोड़ी सी डांस के नाम पता होने चाहिए। और गाइज आपको बता दूं मैं कि आर्ट एंड कल्चर से रिलेटेड जो मेनली क्वेश्चंस आपसे पूछे जाते हैं वो करंट अफेयर से ही पूछे जाते हैं। तो ये आर्ट एंड कल्चर का जो वैसे ही हम लोग को देखने को मिलता है कि आर्ट एंड कल्चर में एक तो चीजें भी बहुत सारी हैं, राइट, बट क्वेश्चन जो बनते हैं वो मेनली करंट अफेयर से बनते हैं। तो ये वाली चीज आप थोड़ी सी ध्यान में रखा करो, आर्ट एंड कल्चर की जो तैयारी होती है आपकी वो मेनली करंट अफेयर से ही होती है, राइट। और बाकी फिर कुछ बेसिक चीजें होती है जीएस के अंदर आर्ट एंड कल्चर में जो कि आपको थोड़ा सा पढ़ना होता है। महात्मा अयंकाली की अगर हम लोग बात करें तो 1863 से लेकर 1941 के पीरियड पर ये थे, तो ये पुलाय, पुलिया के राजा थे, पुलाया के राजा जो है वो इन्हें कहा जाता था। तो ये वाली चीज आप लोग को थोड़ी सी इनके बारे में पता होनी चाहिए। और अभी ये टॉपिक न्यूज में क्यों आया था, तो देखो तमिलनाडु में अन्नामलाई टाइगर रिजर्व के बॉर्डर पर, राइट, तो ये भी चीज ध्यान में रखना, अन्नामलाई टाइगर रिजर्व कहां पर है, तो तमिलनाडु पे थोड़ा सा ध्यान में रखिएगा। तो इसकी बॉर्डर पर हम लोग को ये दो ट्राइबल सेटलमेंट्स देखने को मिलते हैं, यानी कि इन पर्टिकुलर, अ, जो जनजाति है, यानी कि पुलायार समुदाय जो हम लोग को देखने को मिलता है, कम्युनिटी जो हम लोग को देखने को मिलती है, उनकी बस्तियां हैं। इनका नाम जो है वो है कटपट्टी और कुजीपट्टी। तो ये नाम, अ, याद ना रखो तो भी चलेगा, बट ये चीज ध्यान में रखना कि ये अभी जो तैयारी कर रहे हैं वो एक फेस्टिवल की तैयारी कर रहे हैं अपने देवता की। तो इनके एक देवता हैं वीर पत-, अ, वीर पट्टन, तो इनका हर साल जो है ये फेस्टिवल मनाते हैं, हर साल जो है वो इनका सेलिब्रेशन होता है, राइट, उत्सव मनाते हैं ये, तो उसकी ये तैयारी कर रहे हैं। तो दैट्स वाई ये टॉपिक न्यूज में हम लोग को देखने को मिला था। तो इनके देवता का थोड़ा सा नाम आप ध्यान में रखिएगा, ठीक है। तो ये था पूरा ओवरऑल टॉपिक। अब एक और इंपॉर्टेंट चीज है जो आपसे पूछी जा सकती है कि काबासुरा कुडीनीर क्या है। तो काबासुरा कुडीनीर एक काढ़ा हम लोग को देखने को मिलता है, काढ़ा, ये चीज आप थोड़ी सी ध्यान में रखिएगा। काबा, काबासुरा कुडीनीर ये बेसिकली ट्रेडिशनल फॉर्मुलेशन है, मतलब कि एक, अ, ट्रेडिशनल हम लोग को, अ, एक वो देखने को मिलता है, यानी कि मिश्रण देखने को मिलता है, राइट, यानी कि मिक्सचर जो होता है, ट्रेडिशनल मिक्सचर है ये, जिसका सिद्धा में उपयोग किया जाता है। सिद्धा के जो प्रैक्टिशनर जो होते हैं, चिकित्सक जो होते हैं इनके, ये बेसिकली जो रेस्पिरेटरी जो प्रॉब्लम्स होती है, जैसे कि सांस लेने में किसी को परेशानी हो रही है, जो भी लंग से रिलेटेड, फेफड़ों से रिलेटेड जो प्रॉब्लम होती है, तो उनको मैनेज करने के लिए वो इस काढ़ा का उपयोग करते हैं, काबासुर कुडीनीर। तो काबासुरा कुडीनीर जो है वो क्या है, वो एक काढ़ा है, ध्यान में रखिएगा। हर्बल कॉन्कॉक्शन हम लोग को देखने को मिलता है। देखो कॉन्कॉक्शन एक मिक्सचर को कहा जाता है, तो हर्ब्स का ये मिक्सचर है, जड़ी बूटियों का मिक्सचर है। इसमें सूखे फॉर्म में हम लोग को जिंजर यानी कि अदरक और पिपाली, क्लोव यानी कि लौंग, और इसके अलावा सीरू कन्नोरी की जड़, राइट, इनकी जड़, मूली की जड़ और काड़ू, काड़ुक्काई, राइट। तो ये चीज होती है इसके अंदर, अजवाइन होती है और भी काफी सारी जड़ी बूटियां इसमें शामिल होती हैं। तो उसका ये मिक्सचर होता है, इन सब जड़ी बूटियों को मिलाकर ये काढ़ा बनाया जाता है और फिर इसको यानी कि इस मिक्सचर को पूरा कूट कूट के जो है वो पाउडर फॉर्म में किया जाता है, उसे फिर पानी के साथ बॉईल किया जाता है। जैसे कि एक जग में पानी है तो वो पानी जो है वो जब तक वन फोर्थ नहीं हो जाता, यानी कि बॉईल होने के बाद, इवेपोरेट होने के बाद जब तक वो पानी जो है वो वन फोर्थ नहीं हो जाता तब तक जो है वो बॉईल करते रहते हैं, ठीक है। और उससे ये काढ़ा बनाते हैं। अब काढ़ा को इंग्लिश में जो है वो क्या बोलते हैं, डिकॉक्शन। तो ये वाली चीज भी आप थोड़ी सी ध्यान में रखिएगा, कभी-कभी इस प्रकार की चीजें भी पता होनी चाहिए, इंग्लिश के कुछ वर्ड्स वगैरह भी। चलो, और अभी ये टॉपिक न्यूज में क्यों देखने को मिला है, तो मिनिस्ट्री ऑफ आयुष जो है इसने लॉन्च किया है एक कैंपेन, नेशन वाइड कैंपेन, जिसमें ये जड़ी बूटी को जो है वो डिस्ट्रीब्यूट कर रहे हैं, काफी सारी दवाइयों को डिस्ट्रीब्यूट कर रहे हैं। आयुष 64 नाम की दवाई है उसको डिस्ट्रीब्यूट कर रहे हैं और इस दवाई को भी यानी कि इस काढ़े को भी, काबासुरा कुडीनीर, इसको भी डिस्ट्रीब्यूट कर रहे हैं, जिससे कि कोविड नाइनटीन के जो पेशेंट्स हॉस्पिटल में हैं तो उनको मदद मिल सके, यानी कि इस काढ़ा का उपयोग करके उनकी हेल्थ में इंप्रूवमेंट हो सके। तो ये वाली चीज थी, इसलिए ये टॉपिक न्यूज में था। आपको ध्यान में रखना है, काबासुरा कुडीनीर एक हम लोग को काढ़ा देखने को मिलता है जो कि रेस्पिरेटरी प्रॉब्लम्स को ठीक करने के लिए होता है। सिद्धा के जो चिकित्सक जो होते हैं, सिद्धा प्रैक्टिशनर जो होते हैं, वो इसका उपयोग करते हैं, ठीक है। और हमने डिटेल में बात ही कर ली इसके बारे में। गाइज अब डिस्कस करेंगे पेपर टू के टॉपिक्स को। हम लोग कवर करेंगे लंपी स्किन डिजीज के बारे में। एक स्किन, स्किन डिजीज है जिसका नाम है लंपी स्किन डिजीज, गांठदार त्वचा रोग। तो इसके बारे में हम लोग थोड़ी सी चर्चा करने वाले हैं। तो ये बेसिकली एक वायरल डिजीज हम लोग को देखने को मिलती है पशुओं में, और स्पेशली कैटल और बफेलोज की जो स्पीसीज होती है उनमें ये बीमारी होती है, ठीक है। तो सबसे पहली चीज तो आपको ये ध्यान में रखना है, गौवंशीय पशु और जो भैंस जो होती है उसमें ये पर्टिकुलर बीमारी होती है, लंपी स्किन डिजीज, वायरल बीमारी है, राइट, फैलती है काफी तेजी से और और ज्यादा लंबे तक पशुओं में मॉर्बिलिटी क्रिएट कर देती है, मतलब कि एक प्रकार की डिसेबिलिटी क्रिएट कर देती है पशुओं में, राइट। और लंबे समय तक की के लिए ये बीमारी पशुओं में हम लोग को देखने को मिलती है। इस प्रकार से जो है वो हम लोग को देखने को मिलता है, घाव जो है वो बन जाता है पशुओं में, राइट। और ये किसके कारण होता है, किस पर्टिकुलर वायरस के कारण ये जो होती है बीमारी, तो ये है pox virus, lumpy skin disease virus. तो ये चीज आपको थोड़ी सी ध्यान में रखना है, ये वाली बात। इसके सिम्टम्स क्या होते हैं, लक्षण क्या होते हैं इसमें, तो देखो दो से पांच सेंटीमीटर का डायमीटर हम लोग को देखने को मिलता है, राइट। इस प्रकार से घाव हम लोग को बनते हुए नजर आ जाते हैं, दो से पांच सेंटीमीटर की गांठ जो है वो बनना शुरू हो जाती है और गांठ जो है वो बाद में धीरे धीरे करके एक बड़े और गहरे घाव का रूप ले लेती है। और ज्यादातर ये वाली चीज जो है वो इनिशियली जो है वो स्टार्ट होती है सर पर, नेक पर, गले पर, राइट, लिम्स पे, हाथ पैर पे हम लोग को देखने को मिलती है। और इसके अलावा अडर पे, यानी कि मैमरी ग्लैंड जो होता है ना, यानी कि जो फीमेल कैटल्स वगैरह जो होती हैं, तो बच्चों को दूध पिलाने के लिए जो उनका ग्लैंड रहता है, राइट, तो वहां पर उस जगह पर होती है। और जेनाइटल्स पे ये हम लोग को देखने को मिलती है, ये मतलब ये होने लगते हैं, इस प्रकार के गांठ बनने लगती है और धीरे धीरे करके ये घाव का रूप ले लेते हैं। और ये फैलती किसके थ्रू है? तो मॉस्किटोज के थ्रू, मच्छरों के थ्रू, मक्खियों के थ्रू, जुओं के थ्रू, राइट, टिक्स के थ्रू। इवन जो सलाइवा होता है पशुओं का, उनके थ्रू भी फैलती है। और खराब जो दूषित पानी और खाना जो होता है उसके कारण भी ये बीमारी हम लोग को देखने को मिलती है, फैलती है, स्प्रेड होती है। और ये जो बीमारी है गाइस, ये अफ्रीका और वेस्ट एशिया के कुछ पार्ट में काफी तेजी से फैली है। इसकी शुरुआत हुई थी 1929 में। साउथ ईस्ट एशिया में पहला केस जो आया था वो जुलाई 2019 में रिपोर्ट हुआ था बांग्लादेश के अंदर, राइट। और इंडिया के अंदर पहला केस हम लोग को ओडिशा के अंदर अगस्त 2019 में देखने को मिला था, ओडिशा में, ओडिशा के मयूरभंज में ये केस हम लोग को देखने को मिला था, राइट। इसके ट्रीटमेंट की बात करें तो कोई भी ट्रीटमेंट नहीं है इसका, इस वायरस का। इस वायरस को वैक्सीन देकर जो है वो प्रिवेंट किया जा सकता है, वैक्सीनेशन के थ्रू कंट्रोल किया जा सकता है, बट कोई ऐसा ट्रीटमेंट नहीं है। और आपको बता दें कि अभी ये टॉपिक न्यूज में इसलिए आया था क्योंकि बिहार सरकार इस बीमारी की आहट से सतर्क हो गई है। बिहार में ये बीमारी आना शुरू हो गई है। सरकार ने इसके संभावित प्रसार यानी कि ये फैले ना, उसके बारे में एक एडवाइजरी जारी करी है। तो इस चीज को देखते हुए ये टॉपिक हम लोग को न्यूज में देखने को मिला था। और इंडिया के लिए चिंता वाली बात क्या है गाइस, तो देखो पूरे दुनिया भर में कैटल के मामले में हम लोग सबसे टॉप नंबर वन पर हैं। हमारे पास 303 मिलियन कैटल्स हैं, राइट, हमारी कंट्री के अंदर। और ये डिजीज जो है वो मात्र 16 महीनों में 15 राज्यों में फैल गई है। और हमारी कंट्री की बुरी हालत जो है वो बना कर सकती है ये बीमारी, यानी कि हमारी कंट्री में ऐसे किसान हैं, डेयरी फार्मर्स हम लोग को देखने को मिलते हैं, राइट, डेयरी किसान हम लोग को देखने को मिलते हैं, या तो उनके पास जमीन नहीं है और अगर जमीन भी जो है वो सीमित है, यानी कि मार्जिनल लैंड होल्डर्स ही है, यानी कि कम जमीन हम लोग को इनके पास देखने को मिलती है, राइट। तो इन इनका जो प्रोटीन का जो सोर्स है, चीपेस्ट प्रोटीन का सोर्स, वो मिल्क ही है। बट जब ये इस प्रकार से कैटल्स को, गायों को, भैंसों को ये बीमारी हो जाएगी तो उनके लिए बड़ी आफत हो जाएगी किसानों के लिए, राइट। सर्वाइव करना उनके लिए मुश्किल हो जाएगा, उनके लाइवलीहुड को भी हार्म पड़ेगा जिससे वो अर्न कर सकते थे, राइट। तो ये वाली चीज़ यहाँ पर देखने को मिल जाएगी, राइट। और फैलती है ये बीमारी काफ़ी तेज़ी से, तो ये एक बड़ी चिंता है इंडिया के अंदर, राइट। तो एक डेटा भी आप थोड़ा सा ध्यान में रखना है इसको लेकर कि इंडिया पूरे दुनिया भर में कैटल्स के मामले में सबसे टॉप पर है, सबसे नंबर वन पर है। हमारे पास आंकड़ा जो है वो है 303 मिलियन कैटल्स का, ठीक है। तो ये वाली चीज़ आप लोग को थोड़ी सी पता होनी चाहिए। अब एक बहुत ही ज्यादा again important topic social stock exchanges का ये टॉपिक है, तो इस पर हम लोग थोड़ी सी चर्चा करते हैं। सोशल स्टॉक एक्सचेंज ये है क्या? तो SEBI, security and exchange board of India की जो टेक्निकल ग्रुप है सोशल स्टॉक एक्सचेंज पर इसने अपनी एक रिपोर्ट जारी करी है और ये रिपोर्ट तैयार करने वाला जो पैनल है, एक्सपर्ट पैनल, उसको हेड किया है हर्ष भानवाला जी के द्वारा, राइट, जो कि एक्स चेयरमैन हम लोग को नाबार्ड के देखने को मिलते हैं। तो इस पर्टिकुलर कमेटी ने, इस पैनल ने जो है ये रिपोर्ट सबमिट करी है। तो जानते हैं कि इस कमेटी ने क्या रिकमेंडेशन दिए हैं। तो सबसे पहली बात तो एलिजिबिलिटी, कौन सी कंपनी सोशल स्टॉक एक्सचेंजेस के लिए एलिजिबल होंगी, तो फॉर प्रॉफिट वाली भी और नॉट फॉर प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन भी इसमें एलिजिबल होंगे, राइट, सोशल स्टॉक एक्सचेंज में। बट शर्त यह है कि उन्हें यह साबित करना होगा कि वो उनका जो उद्देश्य है वो सामाजिक उद्देश्य है, वो सोसाइटी के लिए अपना योगदान देना चाहते हैं, अपना कंट्रीब्यूशन करना चाहते हैं, पार्टिसिपेट करना चाहते हैं सोसाइटल डेवलपमेंट के लिए। सोसाइटी के अंदर जो, जो हम लोग को आज की डेट में इश्यूज देखने को मिल रहे हैं उसको रिजॉल्व करने के लिए उनका मेन उद्देश्य होना चाहिए। तो उनका लक्ष्य भी यही होना चाहिए कि उनकी कंपनी जो है वो सोसाइटी पर कुछ इंपैक्ट क्रिएट कर रही है, राइट, मतलब सामाजिक प्रभाव उनका मुख्य उद्देश्य होना चाहिए। तो इस पर मेनली फोकस किया जाता है, इस चीज को देखा जाता है और उसके बाद फिर उस कंपनी को अलाउ किया जाता है कि वो कंपनी, एंटिटी, ऑर्गेनाइजेशन जो है वो सोशल स्टॉक एक्सचेंज में पार्टिसिपेट कर सकती है। क्लियर है आपको यहां तक बातें? अब आपको ये चीज ध्यान में रखनी है कि कॉर्पोरेट फाउंडेशन, पॉलिटिकल और रिलीजियस ऑर्गेनाइजेशन, इनको इनएलिजिबल घोषित किया है कि ये मतलब ये ऑर्गेनाइजेशन, ऐसे ऑर्गेनाइजेशन जो कॉर्पोरेट फाउंडेशन के होते हैं या पॉलिटिकल होते हैं या रिलीजियस होते हैं, तो वो अलाउ नहीं हो, किया जाएगा उनको कि वो इस मैकेनिज्म के थ्रू, सोशल स्टॉक एक्सचेंजेस के थ्रू वो फंड को रेज नहीं कर सकते। ठीक है, तो ये वाली चीज भी आप लोग को थोड़ी सी पता होनी चाहिए। फंड रेजिंग के लिए क्या मोड्स यहां पर दिए हुए हैं, तो नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन के लिए equity, zero coupon, zero principal bond, right, development impact bonds, social impact fund, जिसे आज की डेट पे सोशल वेंचर फंड के नाम से हम लोग जानते हैं, राइट, 100% ग्रांट इन और ग्रांट आउट प्रोविजन और डोनेशंस वगैरह के थ्रू, यानी कि इन्वेस्टर्स डोनेट कर सकते हैं म्यूचुअल फंड्स के थ्रू, राइट। तो इन पर्टिकुलर चीजों के थ्रू जो है वो फंड रेज किया जा सकता है, राइट, नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन का। और फॉर प्रॉफिट एंटरप्राइजेस जो होती हैं, एंटिटी होती है, वो इक्विटी के थ्रू, डेट के थ्रू, यानी कि ऋण लेकर, लोन लेकर, राइट, डेवलपमेंट इंपैक्ट बॉन्ड्स के थ्रू और सोशल वेंचर फंड के थ्रू जो है वो फंड रेज कर सकते हैं। ठीक है, यानी कि अपने इस पर्टिकुलर, अ, स्टॉक में फंड जो है वो, अ, रेज कर सकते हैं। और कॉर्पस साइज क्या होना चाहिए, यानी कि फंड का आकार किस प्रकार से होना चाहिए, तो मिनिमम कॉर्पस साइज जो होना चाहिए ऐसे फंड्स के लिए उन्हें 20 करोड़ से घटाकर 5 करोड़ करने की बात की गई और मिनिमम सब्सक्रिप्शन जो होना चाहिए उसे 1 करोड़ से घटाकर 2 लाख कर दिया गया, राइट। और इसके अलावा कैपेसिटी बिल्डिंग इन फंड की क्या होनी चाहिए एसएसई के लिए, सोशल स्टॉक एक्सचेंजेस के लिए। तो देखो यहां पर बताया गया कि इनकी जो फंड, फंड, फंड जो होना चाहिए, यानी इसका जो फंड होना चाहिए वो 100 करोड़ रुपए का होना चाहिए, राइट। और फंड जो है वो कहां पर होना चाहिए, नाबार्ड के अंडर होना चाहिए। और एक्सचेंजेस और दूसरे डेवलपमेंटल एजेंसीज है जैसे कि सिडबी, इसे भी इस फंड पर कंट्रीब्यूशन अपना देना चाहिए, ठीक है। तो ये वाला रिकमेंडेशन इनका इस प्रकार से आया। इसके अलावा वो एक्टिविटीज जिनको नीति आयोग ने चिन्हित किया है, आइडेंटिफाई किया है, और जो सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स की जो एक्टिविटी है उस पर काम करेंगी ये स्टॉक एक्सचेंज, यानी कि सोशल स्टॉक एक्सचेंज, ये वाला स्टॉक एक्सचेंज या, या फिर एंटिटी जो होंगी इस स्टॉक एक्सचेंज में वो उन्हीं पर्टिकुलर एक्टिविटीज पर काम करेंगी जो एक्टिविटीज नीति आयोग ने बताई हैं और सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स की जो एक्टिविटीज हैं, जैसे कि हंगर को, भुखमरी को जो है वो खत्म करना, राइट, पॉवर्टी जो गरीबी जो है हम लोग को देखने को मिलती है उसको खत्म करना, माल न्यूट्रिशन की प्रॉब्लम को रिड्यूस करना, राइट, कुपोषण की प्रॉब्लम को रिड्यूस करना, जो इनइक्वालिटी हमारे यहाँ हमें देखने को मिलती है उसको खत्म करना, राइट, जेंडर इक्वालिटी को प्रमोट करना, महिलाओं को एम्पावर करके उनको सशक्तिकरण उनका करके, और L G B T Q I A plus की जो कम्युनिटी है उनको एम्पावर करके। आप मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में लिखकर बताइए L G B T Q I A का फुल फॉर्म क्या है, राइट, लिखकर बताइए जरा इस कम्युनिटी में हर एक का फुल फॉर्म आप बताइए। और इसके अलावा रूरल स्पोर्ट्स के लिए ट्रेनिंग ऑफर करना कि गांव क्षेत्र में स्पोर्ट्स प्रमोट हो, स्लम एरिया को डेवलप करना और सस्ते रेट में लोगों को घर मिल सके तो उसकी व्यवस्था करना। तो ये सब एरियाज पर या ये सब एक्टिविटीज पर जो भी कंपनीज एंटिटीज काम करेंगी, राइट, तो वो इस एक्सचेंज के अंदर, सोशल स्टॉक एक्सचेंज के अंदर कंट्रीब्यूशन अपना दे सकेंगी, यानी कि लिस्ट हो सकेंगी। जैसे कि स्टॉक एक्सचेंज क्या होता है, लिस्टिंग उसकी हम लोग को देखने को मिलती है, राइट, कहां पर, तो प्रपोजल के अकॉर्डिंग इसको जो लिस्ट किया जाएगा, जैसे कि जो एग्जिस्टिंग स्टॉक एक्सचेंज है, जैसे कि बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज हो गया, नेशनल स्टॉक एक्सचेंज हो गया, तो वहां पर इसको लिस्ट किया जाएगा, राइट। और ये चीज हमें देखने को मिलेगी कि सोसाइटी के लिए करने वाली जो ऑर्गेनाइजेशन है, कंपनी है, वो भी प्रॉपर लिस्टिंग हो रही है, राइट, उनकी भी लिस्टिंग हो रही है, जिससे कि उनको और भी फंड जो है वो मिल सके, राइट, पब्लिक भी जो है वो, अ, उसके शेयर्स खरीद के, इक्विटी खरीद के फंड जो है वो रेज करवा सके। तो ये वाली चीज है मेनली कि सोसाइटी के काम भी जो है वो जो किए जाते हैं तो उस पर भी फंड रेजिंग जो है वो हो सके, तो इस पर मेनली फोकस किया गया है। तो सोशल स्टॉक एक्सचेंज क्या है, तो अभी तक तो आपने एलिजिबिलिटी पढ़ी, ये सब चीजें देखा, तो उसमें आपको थोड़ा बहुत आइडिया लग ही गया होगा, राइट। बट वो जब वो सब पॉइंट्स जो मैंने आपको बताया वो क्या है, रिकमेंडेशन, वो फाइनल नहीं है, क्योंकि ये वाला जो टॉपिक है ये आगे चल के जब, अ, फाइनल होगा कि हाँ हम लोग जो है वो इस, इसको शुरू कर रहे हैं सोशल स्टॉक एक्सचेंज को, तब हो सकता है कि उसमें कुछ और चीज जुड़े या घटे, राइट, रिकमेंडेशन की इस कमेटी के। अब देखेंगे आगे चल के, बट अभी के लिए आपको यही वाली बात पता होनी चाहिए, स्पेशली इस कमेटी से रिलेटेड ऐसे क्वेश्चन आते हैं तो मेनली जो आप लोग को ध्यान देना है इस टॉपिक के अंदर वो ये हर्ष भानवाला के ऊपर आपको ध्यान देना है कि हर्ष भानवाला कमेटी अभी रिसेंटली न्यूज में थी, किससे एसोसिएटेड है, तो सोशल स्टॉक एक्सचेंजेस से एसोसिएटेड है। इसने अपनी रिपोर्ट जो है वो इसी चीज पर, अ, अभी प्रस्तुत करी है। तो एलिजिबिलिटी हमने देख लिया कि कौन सी कौन सी कंपनी इन्वॉल्व हो सकती है इस, इस पर्टिकुलर एक्सचेंज के अंदर, right. But social stock exchange है क्या?
तो ये बेसिकली एक नया कंसेप्ट इंडिया के अंदर आया है, हमें देखने को मिल रहा है, जिसमें प्राइवेट और नॉन प्रॉफिट सेक्टर जो है इस सोसाइटी के लिए कंट्रीब्यूट करेंगे, राइट, और कैपिटल जो है वो जनरेट करेंगे। तो ये वाली चीज हम लोग को देखने को मिल रही है, राइट, सोसाइटी के लिए काम करने के लिए जो कुछ एक्टिविटीज के बारे में मैंने आपको बताया, जो सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स की और नीति आयोग जिन एक्टिविटीज को आइडेंटिफाई करेंगी उन एक्टिविटीज पे काम करने वाली कंपनी ही इसमें जो है वो लिस्ट हो पाएंगी, है ना। और इसी के साथ, इसी के साथ सामाजिक कल्याण उद्यम यानी कि जो सोशल वेलफेयर एंटरप्राइज है, ऐसी कंपनीज जो हैं, ऐसे नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन है जो सोसाइटी के वेलफेयर के लिए काम करते हैं, ऐसी गैर लाभकारी संस्थाएं हैं, तो उनके लिए एक पारदर्शी इलेक्ट्रॉनिक प्लेटफॉर्म पर तथाकथित सामाजिक पूंजी जुटाने में सक्षम हो सकेंगी। तो इनको जो है वो कैपिटल रेज करने में जो है ये सक्षम हो सकेंगी, ये वाली जो जैसा मैं अभी आपको समझा रहा था, क्योंकि जो भी सोसाइटी के लिए जो कंपनी काम करती है तो वो कैपिटल रेज करने में उसको बड़ी प्रॉब्लम आती है। बट जब ये इस प्रकार के ट्रांसपेरेंट इलेक्ट्रॉनिक प्लेटफॉर्म में, यानी कि जो हमारे यहाँ जो देखने को मिलता है, जैसे कि जिस प्लेटफॉर्म पर हम देखते हैं कि बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज लिस्टेड रहता है, राइट, तो ये सब जो स्टॉक एक्सचेंज जो लिस्टेड रहते हैं, तो इस प्रकार से ट्रांसपेरेंट इलेक्ट्रॉनिक प्लेटफॉर्म पर जब ये लिस्ट हो जाएंगी कंपनीज वगैरह, एंटरप्राइज वगैरह, नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन, तो उनको सोशल कैपिटल मिलेगा, राइट, यानी कि फंड वो रेस कर सकेंगी, राइट, जिससे कि वो कोरोना वायरस महामारी के कारण तबाह हुए रोजगार के साधनों का दोबारा से पुनर्निर्माण जो है वो करने में सहयोग कर सकेंगी, रीबिल्ड कर सकेंगी लाइवलीहुड को, उसकी प्रोसेस को जो अफेक्ट हुई है कोरोना वायरस के कारण। समझ पा रहे हो वाली बात? तो ये वाला सिग्निफिकेंस, इसका महत्व समझना जरूरी है कि कोई भी चीज जो आई है, किसी भी चीज को हम लोगों ने जब इंट्रोड्यूस किया और नया कॉन्सेप्ट है ये, तो वो उसका फायदा क्या होगा उस पर मेनली आपको फोकस करना है, राइट। तो यही बेसिकली सिविल सर्विसेज में मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज होती है कि कुछ चीज आई है, ये कैसे फायदा करेगी सोसाइटी को। तो ये, ये वाला जो स्लाइड है वो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, राइट। और ये जो रिकमेंडेशन है अगर उसको हम लोग इंप्लीमेंट करते हैं एज अ पैकेज के तौर पर, तो उसमें हमें देखने को मिलेगा पूरा का पूरा ये वाला जो इकोसिस्टम है सोसाइटी के डेवलपमेंट के लिए, सोसाइटल डेवलपमेंट के लिए, वो बहुत ही उसको सपोर्ट मिलेगा, उसको बहुत ही सहायता मिलेगी और दोबारा से वाइब्रेंट यानी कि दोबारा से एक्टिव हो जाएगा और, और प्रॉपर हम लोग को उसका इकोसिस्टम देखने को मिलेगा कि बेहतर, बेहतर तरीके से ये चीज चलती रहेगी और इसमें बाकायदा ट्रांसपेरेंसी यहां पर हमें देखने को मिलेगी, राइट। और इसमें नॉन प्रॉफिट सेक्टर को अपनी पूरी तरह से कार्य करने के लिए मदद मिलेगी क्योंकि उनके पास फंडिंग वगैरह रेज हो जाएगी आसानी से, राइट। और गाइस इस प्रकार के सोशल कैपिटल की क्या आवश्यकता है, तो देखो आज के समय पे बड़ी स्थिति जो है वो खराब हो गई है, राइट। तो पूरी स्थिति को ठीक करना, रिपेयर करना, रीबिल्ड करने के लिए बहुत ही ज्यादा जरूरी है इस प्रकार के सोशल कैपिटल की। पेशेंट कैपिटल, सहनशील पूंजी जिसको हम लोग कहते हैं, उसकी बहुत ज्यादा जरूरत है, राइट। और इकोनॉमी के अंदर ये बहुत इंपॉर्टेंट होता है कि सभी लोग को जो है वो रोजगार मिले, राइट, सभी लोग के पास रोजगार के साधन होने चाहिए, राइट। तो ये बहुत जरूरी होता है। बट जब स्थिति जब खराब होती है तो उस समय पर अगर कुछ कंपनीज, चाहे वो नॉन गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन हो या ऐसी कंपनीज हो सोसाइटी के लिए काम करती है, वो अगर प्रॉपर तरीके से काम करना शुरू कर दें, उनके पास प्रॉपर तरीके से फंडिंग आना शुरू हो जाए, तो ऐसी प्रॉब्लम्स आराम से रिजॉल्व हो सकती हैं। और जो कन्वेंशनल कैपिटल जो होती है, जो फाइनेंशियल रिटर्न को प्रायोरिटी पे रखती है, वो ऐसे बर्डन को उठाने में सक्षम नहीं होती, राइट। तो ये वाली चीज हम लोग को देखने को मिलती है। और सोशल कैपिटल की बात करें गाइस, तो ये इस रोल के लिए, सोसाइटी के रोल के लिए ज्यादा सूटेड है, क्योंकि ना ही सिर्फ ये एक पेशेंट कैपिटल है, बल्कि इसके गोल जो हैं वो सपोर्ट करते हैं सोशल स्ट्रक्चर्स को बनाने पर, यानी कि जो भी सोसाइटी में जो इश्यूज है उसको रिजॉल्व करने पर फोकस करते हैं। और इस समय पर, जिस समय पूरी इकोनॉमी जो है कोलैप्स हो रही है because of COVID nineteen corona virus, right, तो ये वाली चीज है, इसके बारे में एक जनरल सा आपको आइडिया होना चाहिए। और बाकी सोशल एंटरप्राइज क्या होता है, इस चीज को आप समझो। तो सोशल एंटरप्राइज ऐसे रेवेन्यू जनरेटिंग बिजनेस होते हैं, ऐसे बिजनेस होते हैं जो कि रेवेन्यू जनरेट होते हैं, बट उनका जो रेवेन्यू जनरेट करते हैं, क्योंकि हर एक बिजनेस उसका तो मेन फोकस ये होता है कि उसको कमाई करनी है, बट उनका जो प्राइमरी ऑब्जेक्टिव होता है वो क्या होता है, सोशल ऑब्जेक्टिव्स को अचीव करना, जैसे कि health care, clean energy provide कराना। अब देखो हेल्थ केयर सर्विसेज प्रोवाइड कराना, कराने में भी हम लोग को देखने को क्या मिलता है कि पैसा तो आता ही है, क्योंकि वो जिस भी पर्टिकुलर चीज पर आर एन डी पर, रिसर्च एंड डेवलपमेंट पर काम करेंगे, उसके अलावा जो भी वो चीज ऐसी बनाते हैं, एक तो जिससे कि लोगों को जो है वो सस्ते रेट में अच्छी फैसिलिटी मिल सके, बट वो जो रेट होगा वो इतना होना चाहिए कि रिटर्न मिल सके लोगों को, राइट, लोगों का उसमें प्रॉफिट हो सके। और दोनों काम होता है, एक तो बिजनेस पर भी प्रॉफिट हो सके, राइट, यानी कि क्योंकि देखो कुछ भी चीज ट्रेडिंग हो रही है, सेल हो रही है, तो उस पर प्रॉफिट तो होगा ही होगा। इस बात को गौर से समझना। अभी आप लोग समझ रहे होंगे कि अरे यार वेलफेयर करने में कहां से फायदा मिल रहा है, वेलफेयर करने में फायदा मिल रहा है ना, कैसे नहीं मिल रहा? अगर कोई व्यक्ति जैसे मार्केट में जो दवाई जो है वो पांच सौ रुपए की मिल रही है, उन्होंने आर एन डी करके, रिसर्च एंड डेवलपमेंट करके इस प्रकार का सोल्यूशन निकाल लिया, लोगों को पांच सौ रुपए खर्च करने की जरूरत ना पड़े, पचास रुपए में वो चीज बिक जाए, राइट, मार्केट में लोगों के लिए अवेलेबल हो, तो लोगों का तो फायदा हुआ ना, सोसाइटी का तो फायदा हुआ, कम कीमत पर उनको मिल रही है। अगर हम बात करें क्लीन एनर्जी की, कि आज की डेट में कितने इश्यूज चल रहे हैं, राइट, हम लोग को फॉसिल फ्यूल्स के कारण जो है वो कार्बन डाइऑक्साइड का एमिशन हो रहा है, फॉसिल फ्यूल्स को हम लोग बंद कर रहे हैं, तो क्लीन एनर्जी पर कोई ऐसी डिवाइस निकाल दी जाए जो सस्ती भी पड़े, चीप भी पड़े, जिसको लोग आसानी से अफोर्ड भी कर सकें और Environment में भी ये कंट्रीब्यूट करें, तो मार्केट में तो चीज बिक रही है ना, प्रोडक्ट तो मार्केट में बिक रहा है, लोग खरीद तो रहे हैं ना, तो उससे तो रिटर्न मिल रहा है ना। तो ऐसे बिजनेस जो कि मतलब रेवेन्यू तो जनरेट करते ही करते हैं, बट उनका जो मेन ऑब्जेक्टिव होता है वो सोशल ऑब्जेक्टिव होता है, सोशल ऑब्जेक्टिव को अचीव करना होता है, है ना। और इसका मतलब ये नहीं है कि सोशल एंटरप्राइज जो होते हैं वो कभी भी प्रॉफिटेबल नहीं होते, ऐसा बिल्कुल नहीं है, राइट।
इनफैक्ट काफी सारे सोशल एंटरप्राइजेस ऐसे हैं जो कि ऑपरेट करते हैं एज अ ट्रेडिशनल बिजनेसेस के तौर पर भी। अब देखो, जैसे कि टेस्ला कंपनी की अगर हम लोग एक एग्जाम्पल आपकी समझने के लिए, आपको समझने के लिए बस बता रहा हूं मैं, टेस्ला कंपनी किस पर काम कर रही है? ऐसी गाड़ियों पर, इलेक्ट्रिक गाड़ियों पर, जो कि एनवायरमेंट के लिए काम मतलब अच्छी रहे, राइट, इस एनवायरमेंट के लिए अच्छी रहे। तो वो भी तो कहीं ना कहीं किसके ऊपर कंट्रीब्यूट कर रही है? सोसाइटी के ऊपर कंट्रीब्यूट कर रही है ना, सोसाइटी के लिए, इस पूरे एनवायरमेंट के लिए कंट्रीब्यूट कर रही है, है कि नहीं? तो ये इस टाइप की चीज है, राइट। बट ध्यान देने वाली बात सिंपल सी ये रहती है कि इसमें जो भी अपना पैसा लगाते हैं, यानी कि जो भी इन्वेस्टर्स होते हैं, इसमें एक मात्र जो अंतर वाली बात अगर मैं आपसे कहूं तो इन संस्थाओं द्वारा जो उत्पन्न लाभ होता है, यानी कि वो जो भी जनरेट करते हैं प्रॉफिट्स वगैरह को, राइट, तो उनका उपयोग आवश्यक रूप से जो स्टेक होल्डर्स जो हैं उनके भुगतान के लिए नहीं किया जाता, इसके स्थान पर उनके सामाजिक कार्यक्रमों में फिर से ये री इन्वेस्ट कर देते हैं। मतलब कि अपने स्टेक होल्डर्स जो होते हैं उनको जरूरी नहीं है कि उन्हीं को पे आउट करने के लिए ये अपने प्रॉफिट पर काम करें, बल्कि वो दोबारा से री इन्वेस्ट कर देते हैं सोशल प्रोग्राम से, जिससे कि ये सोसाइटी के इंप्रूवमेंट के लिए काम जो है वो हमेशा चलता रहे, राइट, हमेशा बेनिफिट जो है वो मिलता रहे इस सोसाइटी को। तो इस पर ऐसी कंपनी मेनली फोकस करती हैं, काम करती हैं। तो ये ऐसे सोशल एंटरप्राइज होते हैं, ठीक है। तो ये वाली चीज है जिसके बारे में आप लोग को एक आइडिया होना चाहिए, राइट, जानकारी बस थोड़ी सी होनी चाहिए। बाकी आगे चल के ये, अ, जो एस एस ई जो है, सोशल स्टॉक एक्सचेंज जो है, जैसे ही वो अप्रूव होता है देन हम लोग उसके बारे में और डिटेल में डिस्कस करेंगे। अब गाइस पेपर थ्री के टॉपिक से डिस्कस करते हैं। ई संजीवनी ओपीडी की यहाँ पर बात हो रही है, तो इस पर हम लोग थोड़ी सी चर्चा करेंगे। ई संजीवनी ओपीडी ये फ्लैगशिप टेलीमेडिसिन प्लेटफॉर्म बताया जा रहा है सरकार का। इसे centre for development of advance computing C DAC Mohali इसके द्वारा डेवलप किया गया है, ministry of health and family welfare के अंडर जो आती है। ये फ्री कंसल्टेशन प्रोवाइड करा रही है इंडियन सिटीजन्स को। आज की डेट में बड़ी दिक्कत चल रही है, डॉक्टर से कंसल्टेशन बड़ा मुश्किल हो रहा है, राइट, हॉस्पिटल्स वगैरह में भी इवन, और कई बार तो डॉक्टर भी जो है वो खुद ब खुद कोशिश कर रहे हैं कि डिस्टेंस में रहें, तो वो वाली भी एक समस्या हो रही है। लोग भी जो है वो मतलब हॉस्पिटल जाने से अवॉइड कर रहे हैं क्योंकि केसेस काफी ज्यादा बढ़ रहे हैं। तो ये चीज को देखते हुए फ्री में जो है वो, अ, कंसल्टेशन मिल सके पेशेंट्स को, इंडियन सिटीजन्स को, उसके लिए ये ई संजीवनी ओपीडी जो है वो शुरू कर दिया है, राइट, सरकार के द्वारा। तो ये वाली भी चीज एक आपको पता होनी चाहिए ई संजीवनी ओपीडी के बारे में, राइट। तो ये वेबसाइट हम लोग को इस प्रकार की देखने को मिल रही है। यहाँ पर आप देखिए पेशेंट का रजिस्ट्रेशन हो सकता है, ये नेशनल टेली कंसल्टेशन सर्विस बताई जा रही है। पेशेंट लॉग इन करेंगे, डॉक्टर का लॉगिन भी यहाँ पर रहता है कि डॉक्टर भी अवेलेबल हो, पेशेंट भी अवेलेबल हो, तो वो फिर अपनी समस्या के बारे में वहाँ पर मेंशन करें और फिर उनको एक टाइम जो है वो मिल जाएगा किस टाइम पर डॉक्टर जो है वो उनसे कंसल्ट करेंगे। तो ये वाली चीज़ हम लोग को देखने को मिलती है। तो ये बहुत ही शानदार इनिशिएटिव सरकार ने ये शुरू किया, जिसकी एक आइडिया होना चाहिए आप लोग को। अब यूनाइटेड नेशन की एक इंपॉर्टेंट रिपोर्ट है, कि मीथेन एमिशन के ऊपर, कि मीथेन जो है जो एमिट हो रहा है ह्यूमंस के कारण, तो उस पर यह रिपोर्ट बताई जा रही है। तो इस रिपोर्ट का जो टाइटल है, शीर्षक जो हम लोग को देखने को मिल रहा है वो है global methane assessment benefits and costs of mitigation methane emission. तो ये रिसेंटली रिलीज की गई है climate and clean air coalition और यूनाइटेड नेशन Environment प्रोग्राम के द्वारा, राइट। इसकी रिपोर्ट में क्या-क्या चीजें बताई गई हैं, तो पहली, सबसे पहली जो चिंता है वो ये बताई गई है, जो ह्यूमन के कारण जो मीथेन का जो एमिशन हो रहा है इस Environment में, वो बताया गया है कि बहुत तेजी से जो है वो बढ़ता जा रहा है। अगर हम लोग बात करें नाइनटीन एटीज़ की, तो नाइनटीन एटीज़ के दशक में रिकॉर्ड रखने की प्रक्रिया की परंपरा शुरू हुई थी। उसके बाद से आज की डेट में ये बहुत तेजी से बढ़ रहा है, इतना तेज इतना कि अभी तक की तुलना में नहीं देखने को मिला था, राइट, एट प्रेजेंट टाइम पर। कार्बन डाइऑक्साइड का लेवल जो है कोरोना वायरस पेंडेमिक के समय पर जब लॉकडाउन था तो उस समय कार्बन डाइऑक्साइड एमिशन का लेवल जो है वो डिक्रीज हुआ था, उस पर ड्रॉप हम लोग को देखने को मिला था। बट एटमॉस्फेयर में मीथेन जो था वो बेसिकली, अ, रिकॉर्ड लेवल पर पहुंच गया था पिछले साल, यानी कि इसने हाईएस्ट रिकॉर्ड जो है वो मी-, मीथेन का अचीव कर लिया था, मीथेन एमिशन का। बट कोविड के कारण, लॉकडाउन के कारण ये जो कार्बन डाइऑक्साइड है इसका एमिशन जो है वो कम हुआ था, बट मीथेन का एमिशन हाई हो गया था, राइट। तो ये वाला भी एक मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो थोड़ा आप ध्यान में रखना इस रिपोर्ट में आया है। और बताया जाता है कि ये जो चिंता वाली जो बात है, जो मेन चिंता का विषय है, वो ये है कि methane extremely powerful green house gas है, बहुत ही पावरफुल ग्रीन हाउस गैस है, जिसके कारण से हमारा जो क्लाइमेट चेंज जो हम लोग आज की डेट में फेस कर रहे हैं, जिसको कंट्रोल करने की कोशिश कर रहे हैं, राइट, जिसमें हम लोग मेनली कार्बन डाइऑक्साइड एमिशन पर फोकस करते हैं, तो हमें अपने फोकस को मीथेन पर भी रखना है, राइट। वैसे तो हम लोग ओवरऑल ग्रीन हाउस गैस पर फोकस करते हैं, बट मेन ज्यादा जो बात होती है कार्बन डाइऑक्साइड के एमिशन की होती है, बट मीथेन की भी आपको एक जानकारी होनी चाहिए कि ये भी बहुत ही पावरफुल ग्रीन हाउस गैस हम लोग को देखने को मिलती है, जो कि प्री इंडस्ट्रियल टाइम से तीस परसेंट तक जो है वो गर्मी, वार्मिंग जो है वो क्रिएट कर सकती है। प्री इंडस्ट्रियल टाइम से तीस परसेंट तक वार्मिंग बढ़ा सकती है, यानी कि गर्मी बढ़ा सकती है, टेम्परेचर लेवल को इंक्रीज करने में सक्षम है तीस परसेंट तक। अब ध्यान दीजिएगा मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट कि ह्यूमन के कारण जो मीथेन एमिट होता है उस वो किस कारणवश होता है, उसका सोर्स क्या है, राइट, इस मीथेन उत्सर्जन का स्रोत क्या है, इस चीज को आपको समझना जरूरी है। तो देखो तीन सेक्टर आपको ध्यान में रखना है और याद रखना है इन तीन सेक्टर को, फॉसिल फ्यूल, वेस्ट और एग्रीकल्चर। ये तीन सेक्टर हैं जो कि रिस्पॉन्सिबल हैं कि ह्यूमन के कारण मीथेन जो है वो रिलीज होता है इस Environment में। सबसे पहली चीज तो ऑयल एंड गैस एक्सट्रैक्शन की बात करें, जब भी तेल को या गैस को एक्सट्रैक्ट किया जाता है, नेचुरल गैस को या ऑयल को निकाला जाता है, राइट, तो उस समय हम देखते हैं कि तेईस परसेंट मीथेन एमिट होती है इस Environment में। कितने? तेईस परसेंट फॉसिल फ्यूल सेक्टर के अंदर जो आता है। और कोल माइनिंग के कारण हम लोग को देखने को मिलता है कि बारह परसेंट एमिशन होता है। तो हमने क्या चीज देखी, फ्यूल सेक्टर में 23% होता है, राइट। और हम लोग ने देखा कोल माइनिंग भी जो है वो इसी में हम लोग को नजर आता है, देखने को मिलता है, तो इसमें 12% होता है। तो ऑयल एंड गैस में 23%, कोल माइनिंग में 12% हमें देखने को मिलता है। इसके बाद जैसे कि लैंडफिल जो होती है और वेस्ट वाटर जो होता है, यानी कि जमीन के नीचे जब हम लोग कचरे को गड़ा देते हैं, राइट, और, अ, वेस्ट वाटर जो हम लोग को देखने को मिलता है, खराब पानी जो हम लोग को देखने को मिलता है, तो ये 20% एमिशन को कंट्रीब्यूट करता है वेट, वेस्ट सेक्टर में। और एग्रीकल्चर में हम लोग को देखने को मिलता है लाइव स्टॉक एमिशन जो होता है मैन्योर का, मैन्योर के कारण जो हम लोग को देखने को मिलता है, या, अ, हम लोग को फर्मेंटेशन जब हम लोग को देखने को मिलता है, जब, जब भी मैन्योर वगैरह ब-, बनाया जाता है, आपको पता होगा इस चीज़ के बारे में, जब भी खाद वगैरह बनाई जाती है तो काफ़ी सारे वेस्ट को जो है वो सड़ाया जाता है, तो उसके बाद जो है वो बनाई जाती है। तो ये फर्मेंटेशन की जब प्रोसेस होती है इसमें बत्तीस परसेंट, बत्तीस परसेंट जो है वो एमिशन होता है, और राइस कल्टीवेशन में 8% एमिशन होता है। तो हम क्या देख रहे हैं, 32 और 8 कितना हो गया, 40%। एग्रीकल्चर सेक्टर सबसे ज्यादा कंट्रीब्यूट करती है मीथेन के मामले में, सबसे ज्यादा कंट्रीब्यूट करती है। अगर ऑयल एंड गैस की भी बात करें तो 23 और 12 हम लोग को देखने को मिल रहा है, कितना हो गया 23 और 12, अ, पैंतीस परसेंट, पैंतीस परसेंट हम लोग को देखने को मिल रहा है कि oil and gas, uh, oil and gas 40% हम लोग को देखने को मिल रहा है कि एग्रीकल्चर 35% ऑयल एंड गैस, 40% एग्रीकल्चर, कितना हो गया 75 हो गया, 75, और 25% हम लोग को देखने को मिलता है कि ये, अ, वेस्ट वाटर और लैंडफिल जो है वो करते हैं। यहाँ पे 20 लिखा है तो ऑलमोस्ट 20-25% ये करते हैं। बट आपको याद रखना है कि स-, अगर क्वेश्चन क्योंकि इस प्रकार से बनता है, ये एनालिसिस जो होती है ना सिविल सर्विसेज के अंदर, वो यही वाली होती है कि आपको ये चीज ध्यान में रखना है कि कौन सा सेक्टर ज्यादा एमिशन करने के लिए रिस्पॉन्सिबल है, क्योंकि ऐसे आपको पूछ लिया जाएगा इनमें से बताइए कि सबसे ज्यादा मीथेन एमिशन में कौन सा सेक्टर रिस्पॉन्सिबल है, राइट, तो वो एग्रीकल्चर सेक्टर आपको ध्यान में रखना है, ये वाला पॉइंट याद रखो, ठीक है। अब अलग-अलग कंट्रीज में हम और अलग-अलग क्षेत्र में हम क्या देखते हैं कि किस प्रकार की प्रक्रिया की जाती है रोकने के लिए, यानी कि कम करने के लिए। तो यूरोप के अंदर सबसे ज्यादा पोटेंशियल है कि वो मीथेन के एमिशन को रोक सकती है, राइट, फार्मिंग से, फॉसिल फ्यूल ऑपरेशन से और वेस्ट मैनेजमेंट से। तो ये चीज यहां पर बताई जा रही है। इंडिया के पास भी बहुत ज्यादा पोटेंशियल है मीथेन एमिशन को रिड्यूस करने का वेस्ट सेक्टर के अंदर। चाइना के अंदर कोल प्रोडक्शन के मामले में और लाइव स्टॉक के मामले में सबसे बेस्ट पोटेंशियल है इसको रिड्यूस करने का। अफ्रीका के अंदर हमें देखने को मिलता है लाइव स्टॉक के मामले में और फिर ऑयल एंड गैस के मामले में अच्छा पोटेंशियल है रिड्यूस करने का। और फॉसिल फ्यूल इंडस्ट्री जो है उसके पास सबसे ज्यादा पोटेंशियल है कि वो लो कॉस्ट मीथेन कट जो है वो कर सकती है, राइट। तो ये वाली चीज इसकी हम लोग को देखने को मिलती है। अब कुछ सजेशन है इस रिपोर्ट के अंदर, जैसे कि ह्यूमन कॉस्ट मीथेन एमिशन जो होता है वो 45% तक कट होना जरूरी है, यानी कि इसमें 45% तक इसे हमें घटाना जरूरी है अगर हम लोग क्लाइमेट चेंज के वर्स्ट इफेक्ट से बचना चाहते हैं, राइट, इसके बहुत ही खतरनाक प्रभाव से अगर हम लोग बचना चाहते हैं तो हमें मीथेन के एमिशन को 45% तक कट करने की बहुत ही ज्यादा आवश्यकता है।
और ऐसा कट जो होगा वो 2045 तक इस Environment को, इस पर्टिकुलर पूरे यानी कि एटमॉस्फेयर को गर्म होने से, टेम्परेचर राइज होने से बचा सकता है। 0.3 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर जो है वो राइज नहीं होगा अगर हम ये कटौती कर देते हैं तो, जो कि बहुत बड़ी बात है, एक बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन इस प्रकार से होगा। तो ये वाला पॉइंट भी आपको पता होना चाहिए कि इसका फायदा आने वाले समय में क्या होगा। और अगर थोड़ा सा डेटा कोशिश करो अगर याद रख पाओ एग्जाम के समय पे, मेंस के समय पे, बट एक्यूरेट अगर याद हो तो ही फायदेमंद है, वरना तुक्का नहीं मारना है वहां पर। क्योंकि मैंने हमेशा बोला है कि आप अगर तुक्का लगाओगे और आपकी कॉपी जो चेक कर रहे हैं उनने अगर पकड़ लिया गूगल करके आपका तुक्का, तो आपने भले ही दूसरे कितने भी आंसर कितने अच्छे क्यों ना लिखे हो, टॉप नॉच क्यों ना लिखे हो, आपके साथ मार्क्स में जस्टिस नहीं होगा, क्योंकि उनको तो हमेशा लगेगा कि आप तो तुक्केबाजी कर रहे हो, राइट। तो ये चीज मेरी ध्यान से समझना, राइट। भले ही ये वाला फिगर मत लिखो, फिगर याद नहीं है तो मत लिखो, बट ये लिख देना कि 2045 तक या आने वाले समय में टेम्परेचर लेवल जो है वो राइज नहीं होगा। तो ये एक बहुत बड़ा फायदा इसमें है। तो जो भी पॉइंट लिखो सिंपल और सटीक लिखना है, ठीक है, समझ में आ रही है बात को। इसके अलावा ये 2,60,000 प्री मैच्योर डेथ को प्रिवेंट कर देगा, 7,75,000 अस्थमा से रिलेटेड पेशेंट जो है वो हर साल जो हॉस्पिटल्स में विजिट करते हैं वो प्रिवेंट हो जाएंगे, राइट। और 25 मिलियन टन क्रॉप का लॉस होने से भी बच जाएगा, राइट। फसल को लॉस होने से भी रोका जा सकता है, राइट, उसकी हानि होने से भी रोका जा सकता है। ये इसके फायदे हम लोग को देखने को मिल रहे हैं। तीन बिहेवियरल चेंज, व्यवहारिक परिवर्तन, व्यवहार में परिवर्तन, ये भी रिड्यूस कर सकते हैं, जैसे कि फूड वेस्ट को रिड्यूस करना, जो फूड वेस्ट जो है वो नहीं होना चाहिए, क्योंकि वेस्ट जो है वो भी एक कारण हम लोग को ऑर्गेनिक वेस्ट वो भी कारण देखने को मिलता है जिसके कारण से मीथेन जो है वो रिलीज होता है, राइट। और इसके अलावा लाइव स्टॉक मैनेजमेंट को इंप्रूव करना है, हेल्दी डाइट्स को अडॉप्ट करना है, चाहे वो वीगन डाइट हो, वेजिटेरियन डाइट हो, या फिर लोअर मीट या डेयरी कंटेंट हम लोग को देखने को मिले, तो इस चीज पर काम करना है। तो ये भी मीथेन के एमिशन को 65 से 80 मिलियन टन हर साल जो है वो रिड्यूस कर सकती है आने वाले 10 सालों में, क्योंकि मीट से भी बहुत ज्यादा एमिशन जो है वो होता है मीथेन का। तो ये भी पॉइंट आपको पता होनी चाहिए इस प्रकार से। तो ये था पूरा ओवरऑल टॉपिक। ये रिपोर्ट काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट थी एक, क्योंकि देखो क्लाइमेट चेंज से रिलेटेड टॉपिक आप सभी जानते हैं क्या आएगा ही आएगा, उसमें आप अपने क्लाइमेट चेंज वाले आंसर में ये एडिशनल पॉइंट मीथेन वाला जरूर मेंशन कीजिएगा। और अगर याद रहे आपको तो ये रिपोर्ट का नाम लिखकर मेंशन कीजिएगा कि अकॉर्डिंग टू this report ये, ये डेटा जो है वो बताया गया था। तो उससे क्या होगा, हाई क्वालिटी आंसर आपका दिखेगा। और जब जो चीज हमें ऑलरेडी पता है कि इस पर्टिकुलर एरिया से क्वेश्चन आएंगे, जैसे कि कोरोना वायरस, हेल्थ केयर से हमें पता है क्वेश्चन आएंगे आएंगे, तो क्यों नहीं हम लोग आज से ही मेंस के कुछ पॉइंट्स लिखना शुरू कर देते हैं, इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट पॉइंट्स। मेंस की तैयारी यही तो होती है, मेंस की तैयारी आपका प्री निकलने से निकलने के बाद नहीं होती, साथ ही साथ चल रही होती है। जब भी, भी मैं आपको बोलता हूँ कि ये डेटा इंपॉर्टेंट है या आपके मेंस के लिए फायदेमंद है, कोशिश किया करो कि उस एरिया के अंदर या उस टॉपिक के अंदर आपने मेरे ख्याल से मेंस के लिए टॉपिक्स बना के रखे होंगे, नहीं बनाए तो आपने बेसिकली एरियाज बना के रखे होंगे कि हेल्थ केयर, क्लाइमेट चेंज, जो भी एरियाज मैं आपको बताता हूँ, तो उस, उससे रिलेटेड शीट अपनी तैयार किया करो, उसके अंदर पॉइंट्स लिखा करो, और फिर जब भी, भी मेंस आंसर राइटिंग की प्रैक्टिस करो उन पॉइंट्स का उपयोग करो, राइट, अपने मेंस के आंसर में, आपके मेंस के आंसर को बिल्कुल टॉप नॉच बनाने के लिए, क्योंकि मेन फोकस तो ये है ना कि आपका आंसर जितना अच्छा होगा उतने अच्छे आपको मार्क्स मिलेंगे, राइट। और जितना आपका आंसर अलग-अलग एरियाज को कनेक्ट करते हुए होगा, जैसे ये मीथेन को आप ऐड कर दो, वो जो कि बहुत ही लिमिटेड लोगों ने किया होगा, उन लिमिटेड में आप और लिमिटेड लोगों का ही सिलेक्शन होता है, वजह यही कि उनकी कॉपी थोड़ी सी अलग और तरीके वाली दिखती है जिसकी रिक्वायरमेंट है, राइट। तो ये चीज है, इसको ध्यान में रखते हुए आप अपनी तैयारी करो। चलो एनीवेज, वैसे तो आपको पता होगा, बट ये सब चीजें भी बीच बीच में आपको बूस्ट करने के लिए करता रहता हूँ कि कहीं भूल ना जाओ, वो प्रैक्टिस कंटिन्यू रखो, एक साल की पूरी प्रोसेस है, राइट। अब देखिए कुछ यूरेनियम की बात करते हैं कि यूरेनियम और इसके उपयोग की बात करते हैं कि इसका उपयोग कहाँ पर होता है। वैसे तो आपको पता ही होगा, इतने समय से बात करते आ रहे हैं यूरेनियम के बारे में। ईरान को लेकर जब मुद्दे के बारे में हमने डिस्कस किया था, यूरेनियम इनरिचमेंट कर रहा है ईरान, तो उस समय भी हमने बात करी थी, याद आ रहा है कि नहीं? तो देखो महाराष्ट्र की जो एटीएस है, एंटी टेररिज्म स्क्वाड, इन्होंने दो लोगों को अरेस्ट किया है। इनके पास सात किलो, सात किलो नेचुरल यूरेनियम पाया गया इन दो लोगों के पास, दो आरोपियों के पास, इनको अरेस्ट किया है, बताया गया है। और इसकी कीमत कितनी बताए? मात्र सात किलो की, सात किलो यूरेनियम की कीमत इक्कीस करोड़ रुपए के आसपास है, इक्कीस करोड़ रुपए। आप लोगों के आंखों में डॉलर तो नहीं बन के आ गया कि अरे यार थोड़ा सा यूरेनियम मिल जाए, राइट। चलो एनीवेज आगे की बात बताता हूँ यूरेनियम के बारे में। तो देखो इन दोनों को जो अरेस्ट किया गया है वो एटॉमिक एनर्जी एक्ट 1962 के तहत अरेस्ट किया है, क्योंकि इनके पास यूरेनियम था बिना लाइसेंस के, यानी कि बिना लाइसेंस के ये यूरेनियम लेकर घूम रहे थे अपने साथ। और एग्जैक्टली यूरेनियम जो है वो है क्या और इसके क्या उपयोग हैं, इस चीज को हम लोग समझते हैं। तो बेसिकली जब भी, भी ये हम लोग को जो देखने को मिलता है वो मिट्टी में, रॉक में, चट्टानों में, राइट, और पानी में लो कॉन्सेंट्रेशन पे ये नेचुरल तौर पर होता है, पाया जाता है, राइट। और कमर्शियली इसको एक्सट्रैक्ट किया जाता है यूरेनियम बियरिंग मिनरल से, यानी कि मिनरल्स में जो यूरेनियम लग जाता है तो उससे फिर कमर्शियल तौर पर उसे एक्सट्रैक्ट किया जाता है, निकाला जाता है, राइट। और यूरेनियम जो होता है वो सिल्वरी ग्रे टाइप का होता है, इसकी अपीयरेंस जो होती है वो सिल्वरी ग्रे टाइप की मेटालिक अपीयरेंस इसकी हम लोग को यूरेनियम की देखने को मिलती है, राइट, इस टाइप का ये दिखाई देता है। और मेनली न्यूक्लियर पावर प्लांट्स में इसका उपयोग किया जाता है, क्योंकि इसकी यूनिक न्यूक्लियर प्रॉपर्टीज हम लोग को देखने को मिलती है, ऐसी विशेषताएं होती है जो कि न्यूक्लियर के लिए सपोर्टिव होती है, राइट। और देखिए जैसे कि मेडिकल प्रोसेस के दौरान जो रेडिएशन जो होती है, जैसे कि कई सारे लोग वो करवाते हैं ना, एमआरआई करवाते हैं, एक्सरे वगैरह कराते हैं, तो उसमें भी रेडिएशन पास होती है बॉडी से।
तो ये बेसिकली रेडिएशन के अगेंस्ट एक शील्ड का काम भी करता है यूरेनियम, और ऐसा यूरेनियम जो कि डिप्लीटेड होता है, यानी कि वो ज्यादा क्षमता का नहीं होता, डिप्लीटेड हम लोग को देखने को मिलता है, राइट। तो ऐसा यूरेनियम जो होता है वो भी मतलब मेडिकल प्रोसेस के दौरान रेडिएशन के अगेंस्ट एक शील्ड का काम करता है, यानी कि इसके पास से जो है वो रेडिएशन नहीं गुजरता, रेडिएशन को ये ब्लॉक कर देता है, राइट। रेडिएशन थेरेपी का उपयोग करते हुए, और इवन जब भी, भी रेडियो एक्टिव मटेरियल को ट्रांसपोर्ट करना रहता है कि जिससे कि वो जो रेडियो एक्टिव मटेरियल है उसका रेडिएशन बाहर Environment में ना जाए, तो एक यूरेनियम की परत जो है उसके आजू बाजू लगा दी जाती है, जिससे कि वो जो है वो बाहर ना रिलीज हो उसका रेडिएशन, ठीक है। यानी कि जो भी मटेरियल होता है रेडियो एक्टिव मटेरियल, उसका रेडिएशन बाहर ना रिलीज हो, इसलिए ऐसा किया जाता है। हालांकि आपको बता दें कि ये भी रेडियो एक्टिव ही होता है, हम ये बिल्कुल नहीं कहेंगे कि यूरेनियम रेडियो एक्टिव नहीं है, ये भी रेडियो एक्टिव होता है, बट इसकी जो डेंसिटी होती है वो इतनी हाई होती है कि वो रेडिएशन जो होती है उसके अंदर उसको रोक देता है, उसको ब्लॉक कर देता है, इसकी डेंसिटी हाई होने के कारण। और इसकी जो हाई डेंसिटी है वो इसको बहुत ही उपयोगी भी बनाती है एयरक्राफ्ट्स में काउंटर वेट करने के लिए, यानी कि एयरक्राफ्ट्स में जब बैलेंसिंग की बात होती है, वेट को बैलेंस करने की बात होती है, राइट, कि कहीं पर जब जब जो बैलेंस जो है वो हो नहीं पा रहा सही तरीके से एयरक्राफ्ट, क्योंकि एयरक्राफ्ट जो है उसको प्रॉपर बैलेंस की आवश्यकता है, राइट, उड़ान लेने के लिए, और जो भी क्राफ्ट जब बनाए जाते हैं तो यही चेक किया जाता है कि वो बैलेंस रहे, एक तरफ उसका वेट ना हो। तो उस समय भी हम लोग को देखने को मिलता है कि काउंटर वेट्स करने के लिए इसका उपयोग एयरक्राफ्ट में भी किया जाता है और इंडस्ट्रियल मशीनरी में भी इसका उपयोग किया जाता है, इंडस्ट्रीज वगैरह में, राइट। तो ये वाली चीज भी आपको थोड़ी सी ध्यान में रखनी है। अब मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज कि इंडिया में यूरेनियम की माइनिंग कहां पर होती है, तो देखो सबसे पहली चीज तो आप ये ध्यान में रखना, क्वेश्चन ये आ सकता है कि धारवाड़ की जो चट्टाने हैं उसमें क्या पाया जाता है, तो उसमें आपको ध्यान में रखना है यूरेनियम। यूरेनियम धारवाड़ रॉक्स में हम लोग को देखने को मिलता है कि पाया जाता है। और ये हम लोग को झारखंड के अंदर सिंहभूम कॉपर बेल्ट या फिर इसे हम लोग सिंहभूमि तांबा पट्टी जो है वो कहते हैं। तो यहां पर ये झारखंड में है और यहां पर यूरेनियम पाया जाता है। क्वेश्चन ये भी आ सकता है कि ये कॉपर बेल्ट जो है वो कहां पर है, तो वो झारखंड में, इस प्रकार से आपको ध्यान में रखना है। इसके अलावा उदयपुर, अलवार और झुंझुन डिस्ट्रिक्ट हम लोग को राजस्थान की देखने को मिलती है, वहां पर पाया जाता है। तो हमने देखा कि झारखंड में, राजस्थान में, इवन छत्तीसगढ़ में दुर्ग डिस्ट्रिक्ट है, वहां पर भी पाया जाता है। और महाराष्ट्र के अंदर हमें देखने को मिलता है भंडारा डिस्ट्रिक्ट है, वहां पर पाया जाता है। और हिमाचल प्रदेश में हमें कुल्लू डिस्ट्रिक्ट देखने को मिलती है, वहां पर भी पाया जाता है। तो एक, दो, तीन, चार, पांच, पांच राज्यों में यूरेनियम के डिपॉजिट्स हम लोग को देखने को मिलते हैं जहां से यूरेनियम पाया जाता है। तो ये वाली चीज। इसके अलावा अभी रिसेंटली कुछ एरिया तेलंगाना और आंध्र प्रदेश के भी डिस्कवर हुए हैं जहां पर कुछ मात्रा में यूरेनियम के रिजर्व्स पाए जाने की खोज जो है वो सामने आई है।
और ये कहां पर है गाइस? तो देखो क्वेश्चन ये भी आ सकता है कि शेषचलम फॉरेस्ट कहां पर है, तो आपको ये चीज पता होनी चाहिए आंध्र प्रदेश के अंदर। और श्रीशैलम फॉरेस्ट कहां पर है, तो ये तेलंगाना पे हम लोग को देखने को मिलता है। तो इसके बीच में, इन दोनों फॉरेस्ट के बीच में ये जो है वो पाया जाता है, ये वाला रिजर्व जो है वो बताया गया कि यहाँ पर यूरेनियम के होने की संभावना है। तो ये वाली खोज हुई थी। तो ये कुछ पॉइंट्स है यूरेनियम से रिलेटेड जो कि आपको ध्यान में रखने हैं। अब स्पेस एक्स की स्टारशिप के बारे में हम लोग चर्चा करेंगे। इसको सक्सेसफुली जो है वो लॉन्च करके लैंड कर, करवाया गया है अभी रिसेंटली ही, राइट। और नासा जो है वो स्पेस को एक्सप्लोर कर सके बेहतर तरीके से, उसके लिए ये स्टारशिप जो है वो तैयार की गई है, स्टारशिप रॉकेट। तो क्वेश्चन आ सकता है कि स्टारशिप रॉकेट किसके द्वारा बनाया गया, तो आपको ध्यान में रखना है कि ये एलन मस्क की कंपनी स्पेस एक्स के द्वारा तैयार किया गया। इसका सीरियल नंबर 15 इसको जो है वो नाम दिया इस स्टारशिप रॉकेट को कि स्पेस के मिशन में नासा इस, इस रॉकेट का उपयोग कर सके। इसकी सक्सेसफुल लैंडिंग के बाद नासा और स्पेस एक्स को काफी राहत मिली, रिलीफ मिली, राइट। और क्योंकि ऐसे पहले 4 प्रोटोटाइप जो है वो स्टारशिप के बनाए गए थे जो कि फेल हो गए थे, राइट। और जैसे ही वो नीचे लैंड करते थे उसी समय वो टूट जाते थे, डिस्ट्रॉय हो जाते थे पूरी तरह से, राइट। स्टारशिप है क्या, इस चीज को आपको मेनली समझना जरूरी है। तो फुल स्केल स्टेनलेस स्टील और बुलेट शेप का ये रॉकेट शिप हम लोग को देखने को मिलता है, जिसको स्पेस एक्स के द्वारा बनाया गया, तैयार किया गया। और इस स्पेसक्राफ्ट को डिस्क्राइब किया गया है एज अ गेम चेंजर के तौर पर स्पेस ट्रैवल के लिए, क्योंकि इसमें जो ट्रांसपोर्टेशन सिस्टम है जो क्रू के लिए और कार्गो के लिए है कि जो अर्थ के ऑर्बिट पर जा सकता है, मून पर जा सकता है, मार्स पे जा सकता है, उसको पूरी तरह से रीयूज कर सकते हैं, राइट। दो पूरी तरह से रीयूज कर सकते हैं। जो लॉन्च व्हीकल्स जो होते हैं ना, ये पूरी तरह से रीयूज हो सकते हैं। जैसे कि आपको पता हो कि रॉकेट्स वगैरह हम लोग को जो देखने को मिलते हैं, राइट, यानी कि सैटेलाइट जो होती है उसके नीचे जो है वो रॉकेट लगा रहता है, रॉकेट ही सैटेलाइट को ऊपर तक ड्रॉप करके आती है, बट फिर वो जो है वो रीयूज उसको नहीं कर सकते। बट इन्होंने रीयूजेबल, अ, स्पेस ट्रैवल जो ये ट्रांसपोर्टेशन सिस्टम है स्पेस ट्रैवलिंग के लिए, उसको बना दिया है। रीयूजेबल रॉकेट इन्होंने ये तैयार कर दिया है। बहुत ही शानदार चीज है। स्पेस एक्स ने डिस्क्राइब किया है स्टारशिप को कि ये दुनिया का सबसे पावरफुल लॉन्च व्हीकल है। और मानना पड़ेगा यार एलॉन मस्क को, अगर कभी टाइम मिले तो उनके बारे में थोड़ा पढ़िएगा। ऐसे व्यक्ति हैं कि अपने टाइम को बहुत बेहतरीन तरीके से मैनेज करते हैं। आप सिविल सर्विसेज की तैयारी कर रहे हो, आज भी लोग कंप्लेन करते हैं कि यार पूरा दिन सुबह से लेकर रात तक निकल जाता है, समझ में नहीं आता कि कैसे दिन चला गया और कोई भी प्रोडक्टिव काम नहीं हुआ। इनका कभी जो लाइफ स्टाइल है उसको जानने की कोशिश करना, ये जो अपनी अपना काम करते हैं ना, इनका कहना सिर्फ एक क्लियर है, इन्होंने अपने पूरे काम को टाइम स्लॉट में बांटा हुआ है, राइट। टाइम स्लॉट में इन्होंने टाइम को, मतलब सुबह जब उठते हैं ये और, और 6 से 7 घंटे की प्रॉपर नींद लेते हैं, और उनका कहना ही है कि 7 घंटे जब तक मैं नहीं सोऊंगा तब तक प्रोडक्टिव काम नहीं कर पाऊंगा।
और खाना भी जो ये खाते हैं, इवन अपना ब्रेकफास्ट नहीं लेते, ये बोलते हैं कि ब्रेकफास्ट नहीं लेना चाहिए, टाइम वेस्ट है। और जब भी, भी अपनी कंपनी में रहते हैं, हर एक काम, जैसे कि मतलब कई बार सिविल सर्विसेज के स्टूडेंट्स हैं, वो क्या करते हैं, खाना खाने में एक से डेढ़ घंटा जो है वो खाना खाने का ब्रेक या दो घंटे का ब्रेक ले लेते हैं कि खाना खाने के बाद थोड़ा अपन एंटरटेनमेंट करेंगे, पिक्चर देख लेंगे, ये करेंगे, वो करेंगे। एलॉन मस्क आज की डेट में सक्सेसफुल इसलिए हैं क्योंकि जब वो खाना भी खाते हैं तो वो अपनी मीटिंग करते हैं किसी ना किसी के साथ खाना खाते हुए, कि जिससे कि वो खाना भी खा लें और मीटिंग भी उनकी हो जाए। और फाइव मिनट का रूल भी रखते हैं कई बार ये कि पांच मिनट में खाना निपटाओ फटाफट, जैसे कि अगर उनकी कोई मीटिंग नहीं है तो पांच मिनट के अंदर घड़ी चालू करी, टाइमर, पांच मिनट में सट सट खाया और अपने प्रोडक्टिव काम में लग गए। मीटिंग भी ये करते हैं, मीटिंग किसी से इनकी मीटिंग होती है, राइट, जब भी ये होती है ना ऑफिस के अंदर मीटिंग वगैरह होती है, सामने वाले व्यक्ति को सिर्फ वहां पे रूल है इनके लिए पांच मिनट का टाइम, सामने वाले व्यक्ति को बोलते हैं कि पांच मिनट दूंगा, जो बोलना है बोल, पांच से छह मिनट हुआ तो गुस्सा होने लगते हैं, मतलब टाइम को इंपॉर्टेंस देते हैं। और जिस व्यक्ति ने टाइम को इंपॉर्टेंस दी वो व्यक्ति सक्सेसफुल है। आप भी सिविल सर्विसेज की तैयारी कर रहे हो, इनका थोड़ा सा एक मैं आपको नियम बताना चाहता हूं जो आप अगर अपनी लाइफ में फॉलो कर लोगे तो सक्सेसफुल बनने के बहुत ज्यादा करीब पहुंच जाओगे। इनका ये नियम ये कहता है, पहले तो पूरा दिन सुबह उठ के जो इनके पहले तो एक लिस्ट बना लेते हैं कि इनको क्या क्या करना है, राइट, सुबह से लेकर रात तक की, ठीक है। अब जो प्रायोरिटी वाले काम है उसको वो सबसे पहले निपटा लेते हैं। जैसे कि आप जो है वो सुबह उठ रहे हो, अब आपने देखा है यार आपका Environment जो है वो उसमें कमी, आपने अभी तक जो है वो Environment की तैयारी शुरू नहीं करी, तो चलो कमलाक्ष सर का सबसे पहले ये लेक्चर देखकर फिनिश करते हैं, राइट। या फिर जो भी आप जिस भी सब्जेक्ट को आपको पढ़ना है जो आपको थोड़ा सा डिफिकल्ट लगता है और जिसकी आपकी उतनी अच्छी तैयारी नहीं और आप उसको प्रायोरिटी पर रख रहे हो कि यार ये मुझे फिनिश करना है, इसको तो मैंने किया ही नहीं, राइट। या टेस्ट, टेस्ट लगाना है आपको, टेस्ट सीरीज करनी है आपको कंप्लीट, तो आपने बिल्कुल उसको प्रायोरिटी पे रख ला, रख लिया जो भी सब्जेक्ट्स वगैरह है, राइट। पहले तो पहले प्रायोरिटी वाले आपने टास्क पूरे निपटा दिए सुबह उठने के बाद ही, राइट। उसके बाद फिर दूसरे टास्क किए। तो इस प्रकार से ये मतलब अपना शेड्यूल बनाते हैं। और काम करने का इनका ये रहता है कि टाइम को लॉक करते हैं ये, मतलब कि बोलते हैं कि एक घंटे में मैं सिर्फ इसी टास्क को एक घंटा, एक घंटे में फिनिश करूंगा या दो घंटे जो भी इनका टाइम रहता है कि ये वाला टास्क जो होगा उसको मुझे एक घंटे में फिनिश करना है। तो उससे क्या रहता है, माइंड को ये पहले ही सिखा देते हैं कि भैया ये काम एक घंटे में होना चाहिए। तो हमारा, हमारा माइंड जो होता है वो फिर मतलब इधर उधर उसका कॉन्सेंट्रेशन हिलता नहीं है, फोकस रहता है। और ये धीरे धीरे करके प्रैक्टिस के साथ आ जाएगा, डोंट वरी। आप धीरे धीरे करके जब प्रैक्टिस करना शुरू करोगे इस काम पे तो आपका पूरी तरह से फुल, फुल, फुली तरीके से आप फोकस रहोगे। देख रहे हैं इनकी कई बार कॉन्फ्रेंस होती है, ये कहीं खो जाते हैं अपनी ड्रीम में, यानी कि भले ही कितना भी कुछ चल रहा हो आसपास, कुछ भी कोई भी कोई रो रहा हो चिल्ला रहा हो, बट इनका फोकस एक ही जगह पे रहता है, मतलब पूरा फुल फोकस इंसान है ये। और ये फोकस जो है वो धीरे धीरे करके जो है वो डेवलप होता है। डोंट वरी, आपका भी हो जाएगा, बट टाइम देना पड़ता है, कुछ काम करने होते हैं। जैसे कि मतलब मेरी एक स्टूडेंट है, उन्होंने मुझे बोला था कि सर मुझे आ, मतलब मेरे टाइम बहुत वेस्ट हो रहा है, मैं क्या करूं, मुझे समझ में नहीं आ रहा कुछ। मैं सबको बोलता हूं आपको क्या करना चाहिए, अपने पेपर पर जब भी, भी आप जो भी टाइम स्पेंड कर रहे हो, जैसे कि आप सुबह सात बजे उठे हो, तुरंत लिख लो उस पेपर पर, यानी कि आपकी डायरी होनी चाहिए आपके टेबल पे, स्टडी टेबल पे या जहां पर भी आप हमेशा रहते हो, राइट, डायरी होनी चाहिए, उस पर क्लियर लिखो कि सुबह सात बजे आप उठे हो, फिर सात से साढ़े सात आपने क्या किया, जो भी किया क्लियर लिखो।
राइट। साढ़े सात से जो भी आपने अपना टाइम लिखा है यहाँ पे कि मुझे साढ़े सात से आठ बजे तक, मतलब साढ़े सात से साढ़े ग्यारह बजे तक या साढ़े सात से साढ़े दस बजे तक कंटिन्यू पढ़ाई करनी है। और अपने पास अगर आपके पास एक टाइमर होता है, टेबल पे रखने वाला टाइमर होता है, वो मैं यूज करता हूँ, अ, मतलब टाइम को पूरा मैनेज करने के लिए, तो वो एक टाइमर आता है एक अलग से, वो टेबल पे आप रख सकते हो, उसमें, अ, होती है। अगर टाइमर नहीं है तो मोबाइल सबसे बेस्ट ही है अपना, राइट। तो क्या कर सकते हो आप, जब भी, भी उठ रहे हो, जैसे कि वॉशरूम जाने के लिए उठ रहे हो या जो भी आपने ब्रेक लिया, उस टाइमर को उस ब्रेक पर चालू कर दो, राइट। और जैसे ही वो आपके जैसे तीन घंटे का आपका ये शेड्यूल है, तो तीन घंटे में प्रोडक्टिव पढ़ाई आपने कितने घंटे की करी है, मतलब कितने घंटे तक आपने रीड किया है, लर्न किया है, उसको आप उसके सामने लिख दो, उस टाइम के सामने कि इतने घंटे तक जो है वो आपने किया है, या फिर इतने पर्टिकुलर टाइम पे आपने अपनी पढ़ाई करी है। तो उससे क्या रहेगा, उससे आप लोग जो हो अपने, आपने वेस्ट टाइम कितना किया है और कितना टाइम जो है वो प्रोडक्टिव आपने अपने लिए बनाया है, वो पूरे दिन के एंड में आपको पता लग जाएगा। और इस प्रैक्टिस को अगर आप एक हफ्ते तक करोगे तो आप अपने टाइम को मैनेज करना आराम से सीख जाओगे, और फिर आपको पता लगेगा कि यार कौन सी एक्टिविटी आपके लिए प्रोडक्टिव नहीं है, किसमें आपको ध्यान नहीं देना चाहिए, और दिमाग जो रहेगा ना आपका पूरी तरह से फोकस होना शुरू हो जाएगा। बट जरूरत है आपको काम करने की, इस चीज पे काम करो गाइस, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। चलो वापस टॉपिक पे आते हैं, ये सब चीजें भी बताना आपको जरूरी होता है, राइट। तो स्पेस एक्स ने डिस्क्राइब किया है स्टारशिप को कि दुनिया का पावरफुल लॉन्च व्हीकल है, इसके पास एबिलिटी है कि सौ मैट्रिक टन से भी ज्यादा, सौ मैट्रिक टन से भी ज्यादा जो है वो लोड कैरी करके ये धरती के ऑर्बिट पर ले जा सकती है। तो ये वाली चीज आप लोग को थोड़ी सी ध्यान में रखनी है। तो ये लेटेस्ट डेवलपमेंट के क्या महत्व हम लोग को देखने को मिलते हैं। रीयूजेबिलिटी, बहुत शानदार पर्सन है इलॉन मस्क, ऐसा काम करते हैं रीयूज करने का, हर एक चीज जो है वो रीयूज हो सके, राइट, यानी कि वेस्ट ना हो। तो ये भी तो कितनी बड़ी चीज है कि कुछ चीज वेस्ट नहीं करना है, रीयूज करना है, बेहतरीन चीज। तो ये बेसिकली बताया जा रहा है कि इंटरप्लानिटरी ट्रेवल को एक्सेस करना और उसके लिए उसका हार्ट तैयार करना, मतलब कि वही चीज कि रीयूजेबिलिटी मतलब एक मेन इंपॉर्टेंट चीज है कि इंटर स्पेस ट्रेवल के लिए जो भी इंस्ट्रूमेंट्स की आवश्यकता होती है, जिस भी चीज की आवश्यकता होती है, उसको रीयूजेबल बनाना मतलब बहुत ही शानदार चीज। स्पेसएक्स बिलीव करती है कि मेजोरिटी जो लॉन्च के कॉस्ट की होती है, यानी कि लॉन्च व्हीकल के कॉस्ट की जो मेजोरिटी होती है वो उ-, उन्हीं खर्चे के ऊपर आधारित होती है जिन खर्चे पे वो रॉकेट बनता है। किसी ने नहीं सोचा था कि एक प्राइवेट कंपनी जो है वो रॉकेट बना सकती है, एक प्राइवेट कंपनी जो है वो स्पेस ट्रैवल करने की, अ, चीजें बना सकती है, बट इसने कर, कर दिखाया एलॉन मस्क ने। इनका कहना है कि इम्पॉसिबल कुछ नहीं है, हमें प्रॉब्लम्स के सोल्यूशन ढूंढना जरूरी है और प्रॉब्लम के सोल्यूशन ढूँढने में टाइम लगता है और इवेंचुअली आप सक्सेसफुल हो जाते हो। अरे सबने इनका मजाक उड़ाया था, आज की डेट में सब, ए, इनको बोलते हैं कि इतने शार्प माइंड, इतना तेज दिमाग, मतलब इतनी सारी कंपनी को संभालना एक लिमिटेड टाइम में, क्योंकि टाइम तो चौबीस घंटे सभी के पास है, उस चौबीस घंटे को आप कैसे यूज कर रहे हो दैट इज इंपॉर्टेंट, और वही आपको अलग बनाता है। सिविल सर्विसेज की प्रिपरेशन में ही यही है, लोग जो है वो इतने साल बर्बाद कर देते हैं क्योंकि प्रॉपर तरीके से टाइम को मैनेज नहीं कर पाते। कोई उनके पास गाइड, गाइड ऐसा नहीं होता कि जो उनको बता सके ये सब चीज़ों के बारे में कि कैसे वो टाइम को मैनेज करके पूरी चीज़ अच्छी कर सके, क्या प्रोडक्टिव है क्या प्रोडक्टिव नहीं है वो थोड़ा बता सके। बट डोंट वरी गाइस, मैंने सोचा है जुलाई से 2022 की तैयारी करने वाले स्टूडेंट के लिए जो है वो एक बैच शुरू करूंगा जो कि फुल फ्लेज सिविल सर्विसेज की तैयारी का होगा, जिसमें आपकी आंसर राइटिंग प्रैक्टिस भी कराई जाएगी, पूरे लेक्चर्स आपको हर एक टॉपिक के बता पढ़ाए जाएंगे। मैं खुद पढ़ाऊंगा, मैं खुद कवर कराऊंगा। ये ऑफलाइन में करता था, अब इसको मैं ऑनलाइन जो है वो लेकर आना चाहता हूँ, क्योंकि देखो क्या होता है कि ऑफलाइन में एटलीस्ट आप जो है वो सामने वाले को गाइड कर सकते हो प्रॉपर तरीके से, बट ऑनलाइन में थोड़ी सी डिफिकल्टी होती थी, इसलिए इस बैच को मैंने सोचा है लिमिटेड रखूंगा, कुछ लिमिटेड बच्चों के लिए ही ये बैच ओपन रहेगा, राइट। तो इस चीज को अब मैं शुरू करने वाला हूं, क्योंकि मुझे चाहिए यार रिग्रेस तैयारी करवानी कि, क्योंकि हर जगह जो है आए टीचर पढ़ाए और चल दिए, मैं यहाँ पर कनेक्टेड रहूंगा, मैं आपको मजबूर करता रहूंगा कंटिन्यूअसली कि बेटा पढ़ो पढ़ो पढ़ो, सिविल सर्विसेज एक साल तक खा जाऊंगा आप लोगों को, राइट, मजबूर कर दूंगा पढ़ने के लिए, क्योंकि मुझे चाहिए यार कि मेरे साथ जुड़ रहे हो आप तो सीरियस एस्पिरेंट्स ही जुड़ो। इसलिए मैं हमेशा बोलता हूं कि मेरे कोर्स को ले रहे हो सीरियस, अगर तैयारी वाकई में करना चाह रहे हो तो ही लो, वरना मत लो। और मेरे लेक्चर्स भी थोड़े से लेंदी भी इसलिए होते हैं क्योंकि मैं एक टॉपिक को जो है वो प्रॉपर तरीके से उसके 360 डिग्री में समझाता हूं, आपको चीजों को बताता हूं कि किस तरीके से आपको काम करना चाहिए जिससे कि आपको फायदा मिल सके, राइट। तो ये वाली चीज है, इस मतलब ये इलॉन मस्क को फॉलो करो, कभी अगर मौका मिले तो उनके बारे में थोड़ा पढ़ने की कोशिश करो, आपको पता लगेगा। और ऐसे लोगों को पढ़ने की कोशिश करो, समझने की कोशिश करो कि किस टेक्निक का वो उपयोग करते हैं इतने फोकस रहने के लिए, राइट। क्योंकि आपकी भी, आपका भी काम यही है ना, फोकस रहने का अभी। और देखो आप दिल से बनना चाहते हो सिविल सर्वेंट, मुझे पता है आप सभी लोग बनना चाहते हो, बट वो सिविल सर्वेंट बनने के लिए आज के एग्जाम को क्लियर करना जरूरी है। और एग्जाम क्लियर कैसे होगा सभी को पता है, पढ़ने से होगा, टाइम देने से होगा स्टडीज में, राइट, वरना नहीं होगा। तो टाइम देना सीखो आप, राइट, प्रॉपर तरीके से स्ट्रेटेजी के साथ अपनी तैयारी पर फोकस करो। चलो, और ये जो भी खर्चा जो होता है, राइट, तो इन्होंने क्या किया, मतलब रॉकेट के ऊपर जो सबसे ज्यादा जो खर्चा होता है वो किस चीज पर होता है, वो रॉकेट के डिजाइन पर होता है, रॉकेट पे जो भी मटेरियल लगता है उस पर होता है। और उसी मटेरियल को अगर हम लोग दोबारा से रीयूज कर लेंगे तो रॉकेट बनाने के ऊपर खर्चा भी जो है वो कम हो जाएगा। तो इनका दिमाग देखो आप, कम खर्चा, राइट, और एनवायरमेंट पर भी नुकसान ना पहुंचे, इसलिए रीयूजेबल, कि कोई भी मटेरियल वेस्ट ना हो, क्योंकि वेस्ट होने में हम लोग को देखने को मिलता है कि बड़ी एनवायरमेंट को बड़ी दिक्कत आती है उसके डिग्रेडेशन पर, राइट। तो ये वाली चीज होती है, और काफी सारी चीज तो डिग्रेड नहीं होती है, राइट। तो ये वाली चीज हम लोग को देखने को देने की पूरी तरह से नष्ट नहीं होती है। तो उस, उसमें से कई बार हम देखते हैं कि केमिकल एनवायरनमेंट में कुछ सालों के बाद जो है वो रिलीज होने लगता है, मिट्टी को खराब कर देती है, ये वाली चीज ऐसी हो जाती है। तो अल्टीमेट डिजाइन जो है जो कि उसे बर्न करके दोबारा से री एंटर कर सके, यानी कि रिसाइकल उसको कर सके उसी सिस्टम पर, उसी इंस्ट्रूमेंट पर वापस बनाने में रिसाइकल उसको कर सके, राइट। तो ये इससे कॉस्ट भी कम हो जाएगी और बेहतरीन चीज रहेगी है। इसकी पोटेंशियल एप्लीकेशन क्या क्या हम लोग को देखने को मिलेगी, सैटेलाइट्स को ये डिलीवर कर सकता है काफी कम कीमत में, राइट। मतलब जो इनका जो फैल्कन व्हीकल है, फैल्कन भी जो है वो इसी का ही है, अ, एलॉन मस्क का, उससे भी सस्ते रेट में सैटेलाइट्स को भेज सकता है, राइट। कार्गो और क्रू दोनों को भेज सकता है इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन पे, यानी कि, अ, साइंटिस्ट, रिसर्चर, एस्ट्रोनॉट जा सकते हैं, राइट। कार्गो जा सकता है, सामान जा सकता है इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन पे इससे, इस स्पेसशिप से, राइट। और एक बार जब ये डेवलप हुआ पूरी तरह से, तो ये जो स्टारशिप जो है, स्पेसशिप जो हम लोग को देखने को मिल रहा है, जो लोगों को लेकर जाएगा, ये बेसिकली लार्ज अमाउंट कार्गो का मून तक भी पहुंचा सकता है ह्यूमन स्पेस फ्लाइट डेवलपमेंट और रिसर्च के लिए। तो ये वाली चीज भी यहां पर बताई जा रही है। और मून के बियॉन्ड स्पेसक्राफ्ट भी जो है वो जा सकता है, क्रूज को ले जा सकता है, कार्गो को ले जा, ले जा सकता है, इंटरप्लैनेटरी मिशंस के लिए भी, यानी कि एक प्लैनेट से दूसरे प्लैनेट पर ले जाने के लिए भी जो है वो, अ, इस मिशन का उपयोग किया जा सकता है। नासा का आर्टेमिस मिशन की भी थोड़ी सी हम लोग चर्चा करेंगे इस, तो पिछले महीने नासा ने स्पेसएक्स को चूज किया है कि स्पेसएक्स उनका जो है वो लैंडर बनाए, राइट, अपने आर्टेमिस प्रोग्राम के लिए लैंडर बनाए जो कि प्लैनेट पे जाकर लैंड कर सके, राइट। तो इनका आर्टेमिस मिशन जो है वो मून का हम लोग को देखने को मिलता है, जहां पर ह्यूमन को जो है वो मून पे भेजा जाएगा 10 सालों के अंदर अंदर। तो ये उनका प्रोग्राम है, तो उसके लिए उन्होंने स्पेसएक्स को चूज किया है। तो अब देखिए नासा को कितना फायदा मिल रहा है स्पेसएक्स से। किसी ने नहीं सोचा था कि एक प्राइवेट कंपनी इस प्रकार का काम करना शुरू करेगी, और वो भी किस चीज को ध्यान में रखते हुए, पैसा कम लगे, कॉस्ट कम लगे। प्राइवेट कंपनी वो तो सोच, सोचेगी ना कि अरे हम तो पैसा बताएंगे, हम तो कमाएंगे। कमा तो रहा है एलॉन मस्क, इतना कमा रहे हैं एलॉन मस्क कि बिल गेट्स और, अ, इनसे ऊपर हो गई थी, अ, ये अमेजॉन के फाउंडर जो हम लोग को देखने को मिलते हैं जेफ बेजोस, इनसे ऊपर चली गई थी इनकी है अभी रिसेंट पास में हमने देखा था, अ, कमाई, राइट, इनकम। तो दुनिया के सबसे रिचेस्ट पर्सन जो है ये हम लोग को देखने को मिले हैं एलॉन मस्क, आपको पता होगा इनके बारे में। और इनका जो ये व्हीकल है, ये स्टारशिप जो हम लोग को देखने को मिल रहा है, ये अगले मनुष्य को और पहली महिलाओं को मून पर ले जाने वाला है, राइट। फर्स्ट वुमेन जो है वो जाएंगी आर्टेमिस मिशन के थ्रू मून पर। और ये आर्टेमिस प्रोग्राम जो है उसके थ्रू नासा मेनली एम ये कर रहा है कि नई टेक्नोलॉजीज लाई जाएं, कैपेबिलिटीज और बिजनेस अप्रोचेस हम लोग को देखने को मिल सके, जो कि अल्टीमेटली फ्यूचर में मार्स के एक्सप्लोरेशन के लिए भी काम में ली जा सके, यानी कि मार्स जाने के लिए भी ह्यूमन भी जो है वो मार्स जाकर एक्सप्लोर कर सके, उसके लिए नई टेक्नोलॉजी जो है वो लाई जा सके। तो इस पर भी ये प्रोग्राम का मेन फोकस है, ठीक है। तो ये था पूरा ओवरऑल टॉपिक गाइस। मैंने आपका थोड़ा सा इस टॉपिक में ज्यादा समय लिया कुछ एक्सटर्नल चीजें भी बताने, बताने के लिए, क्योंकि जरूरी रहता है कि ये सब चीज़ों, दूसरी चीज़ों की भी आपको जानकारी हो, राइट। बाकी आपके पास ऑप्शन है ही फॉरवर्ड करने का, राइट। ऐसा तो नहीं है कि बिल्कुल आपको सुनना ही है, अगर आपको नहीं सुनना है तो आप फॉरवर्ड करके टॉपिक पर जा सकते हो, राइट। चलो, इको सेंसिटिव जोन जो कि हम लोग को थाने क्रीक के आसपास देखने को मिल रहा है, थाने क्रीक फ्लेमिंगो सेंचुरी के आसपास हम लोग को देखने को मिल रहा है, जिसको अभी घोषित किया है। तो recently ministry of environment forest and climate change ने नोटिफाई किया है एक eco sensitive zone Thane creek flamingo sanctuary के पास। तो देखो क्वेश्चन आ सकता है कि Thane creek creek flamingo sanctuary कहां पर है, तो महाराष्ट्र, आप ध्यान में रखना। और एक गुड न्यूज देनी है सभी लोगों को, कल टेलीग्राम पे तो मैंने पोस्ट कर दिया था कि कोरोना वायरस का टेस्ट कराया था अपन ने, अब वो नेगेटिव आ गया है फाइनली। बट खांसी बहुत हो रही है, खांसी जा नहीं रही, खांसी जो है वो बीच बीच में हो रही है, थोड़ा सा गले में बस दिक्कत हो रही है, बाकी रिपोर्ट अपनी अच्छी आ गई आप लोग की दुआ से, I am thank you. अब इको सेंसिटिव जोन क्या होता है, तो कोई भी एक ऐसा एरिया होता है जिसको प्रोटेक्शन की आवश्यकता होती है, जैसे कि कोई एक वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, राइट, टाइगर रिजर्व है, उसको प्रोटेक्शन की आवश्यकता है, तो उसके आसपास एक ऐसा जोन तैयार कर दिया जाता है, राइट, कि जहां पर किसी भी प्रकार की एक्टिविटी ना हो, किसी प्रकार की डेवलपमेंटल एक्टिविटी ना हो, राइट। जैसे कि अगर कोई एरिया है जहां पर प्र-, ऐसी प्रजातियां रह रही हैं, अ, जिनको, जिन, जो कि लुप्त होने वाली हैं या फिर बहुत ज्यादा स्पीसीज वहां पर रह रही हैं, कि अगर वहां पर कोई डेवलपमेंटल प्रोजेक्ट आता है, जैसे कि कोई फैक्ट्री वगैरह, इंडस्ट्री वगैरह अगर ओपन होती है, तो उन प्रजाति को डिस्टर्बेंस होगा, राइट, उसके कारण हो सकता है कि वो प्रजाति जो है वो मर भी जाए, राइट, लुप्त हो जाए। तो ये सब चीजों को देखते हुए ऐसे एरिया पर डेवलपमेंटल एक्टिविटीज ब्लॉक कर दी जाती है। तो इको सेंसिटिव जोन का मेन पर्पस यह है कि किसी एरिया को प्रोटेक्ट करने के लिए उस एरिया के आसपास जो है वो डेवलपमेंटल एक्टिविटीज जो है वो रोक दी जाए, कम कर दी जाए, राइट। ये वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, नेशनल पार्क के आसपास हम लोग को देखने को मिलती है, ठीक है। तो ये वाली चीज आपको थोड़ी सी ध्यान में रखिएगा। थाने <clears throat> क्रीक फ्लेमिंगो सेंचुरी की अगर हम लोग बात करें, दूसरी मरीन सेंचुरी है ये महाराष्ट्र के अंदर, मालवान सेंचुरी के बाद। तो ये वाली चीज भी ध्यान में रखना कि मालवान सेंचुरी कहां पर है, तो ये भी महाराष्ट्र में है, ये भी याद रखिएगा, राइट। और ये जो वेस्टर्न बैंक हम लोग को थाने क्रीक का देखने को मिलता है वहां पर ये लोकेटेड है, और इसे एक इंपॉर्टेंट बर्ड एरिया के तौर पर रिकॉग्नाइज किया गया है बॉम्बे नेचुरल हिस्ट्री सोसाइटी के द्वारा। तो ये वाली चीज भी आप थोड़ी सी ध्यान में रखिएगा। और थाने क्रीक फ्लेमिंगो सेंचुरी जो ये हम लोग को देखने को मिलती है, यहाँ पर 39 कैटेगरी की मैंग्रोव स्पीसीज है, 167 यहाँ पर स्पीसीज हम लोग को देखने को मिलती हैं, 39 प्रजातियां मैंग्रोव की पाई जाती है, 167 प्रजातियां हम लोग को बर्ड्स की, चिड़ियाओं की जो है वो, पक्षियों की जो है वो देखने को मिलती हैं, जैसे कि फ्लेमिंगो। 45 प्रजाति मछलियों की हम लोग को देखने को मिलती है, राइट। 59 प्रजाति हम लोग को बटरफ्लाइज की, तितलियों की हम लोग को देखने को मिलती है, और 67 इंसेक्ट की प्रजाति, कीटों की 67 प्रजाति हम लोग को यहाँ पर देखने को मिलती है। और मैमल्स भी हैं यहाँ पर, जैसे कि जकाल और दूसरे सीआर और दूसरे हम लोग को मैमल्स देखने को मिलते हैं। थाने क्रीक की बात करें गाइस, थाने क्रीक तो ये हम लोग को देखने को मिलता है कि एक इनलैंड है अरेबियन सी की शोर लाइन पर हम लोग को देखने को मिलता है। अरब सागर जो है उसकी तट रेखा पर स्थित एक प्रवेश द्वार, इनलेट हम लोग को ये देखने को मिलता है, जो कि मुंबई सिटी को जो है वो आइसोलेट करता है, अलग करता है इंडियन मेनलैंड से। तो मुंबई सिटी थोड़ा सा दूर है इंडियन मेनलैंड से। देखो मैप के थ्रू भी मैं इस चीज को आपको समझाता हूँ। हम चलते हैं मुंबई पे, महाराष्ट्र की तरफ, ठीक है। मुंबई को आप देखिए, आपको दिख रहा होगा मुंबई में यहाँ पे आपको थाने दिखाई दे रहा है, थाने, यहाँ पर आपको जो थाने दिखाई दे रहा है, थाने, तो आप देखिए <clears throat> थाने के बगल से एक पानी हम लोग को देखने को मिल रहा है, ठीक है। ये, ये देखो आप, इनलेट यहाँ पर आ रहा है, राइट, यानी कि एक पानी का द्वार जो है वो हम लोग को यहाँ पर देखने को मिल रहा है। और आप देखिए, गौर से देखिए, ये पानी जो है पूरा का पूरा मुंबई सिटी को जो है वो सेपरेट कर रहा है। देखो मुंबई सिटी अलग ही हम लोग को देखने को मिल रही है, अलग ही देखने को मिल रही है। इस जैसे कि आपको वसाई क्रीक ऊपर दिखाई दे रहा होगा, वसाई क्रीक यहाँ पर है, वैसे ही हम लोग को थाने क्रीक देखने को मिलता है जो कि थाने के बगल में, और ये बिल्कुल अलग करता है मुंबई को मतलब इंडिया के मेनलैंड से। आप देखिए मुंबई एक आइलैंड ही हम लोग को एक प्रकार का देखने को मिल रहा है, राइट। अगर आप ये शॉर्ट वाला ये चीज देखेंगे तो ये वाला एरिया, राइट, तो इस प्रकार से समझ में आ गया थाने क्रीक हम लोग को कहाँ पर देखने को मिलता है। और आपको फ्लैमिंगो के बारे में बताऊं तो ये देखो आप यहाँ पर है, आप, आपको ये थाने क्रीक फ्लैमिंगो सेंचुरी यहाँ पर दिखाई दे रही है इस जगह पर, इस पॉइंट पर, ठीक है। तो ये वाली चीज़ भी आपको पता होनी चाहिए। यहाँ पर <clears throat> बर्ड वॉचिंग एरिया है, राइट, यहीं पर हम लोग को देखने को मिल रहा है। बर्ड वॉचिंग सेंचुरी भी हम लोग को यहाँ पर देखने को मिल रही है। तो ये कुछ चीज़ें होती है मैप से रिलेटेड जो थोड़ी सी आपको समझनी चाहिए इस प्रकार से, ठीक है। क्लियर है आपको यहाँ तक बात है? मैप में भी देख लिया आपने क्रीक। और ये जो क्रीक है ये दो पार्ट्स में डिवाइडेड है। एक हम लोग को घोड़बंदर थाने स्ट्रेच देखने को मिलता है और एक थाने ट्रॉम्बे यूरान स्ट्रेच हम लोग को देखने को मिलता है, राइट। और ये क्रीक जो है ये बनी थी सेस्मिक फॉल्ट्स के कारण, जो वॉल, वो अर्थक्वेक वाली जो एक्टिविटीज हम लोग को देखने को मिलती है ना, सेस्मिक एक्टिविटीज जो होती हैं, तो जो फॉल्ट्स जो बन जाते हैं, जो दरारें जो बन जाती हैं, राइट, तो उसके कारण, सेस्मिक फॉल्ट्स के कारण जो है ये चीज, ये क्रीक जो है वो बन गया था, यानी कि ये इस अलग हो गया था इंडिया से ये मुंबई सिटी, राइट। तो ये वाली चीज हम लोग को देखने को मिलती है, <clears throat> राइट। और ये क्रीक जैसा मैंने भी आपको उस पर भी दिखाया था, तो ये क्रीक जो है वो हम लोग को उरण और थाने के बीच पे हम लोग को देखने को मिलता है, राइट। तो अभी मैंने आपको थोड़ी देर पहले मैप में ही दिखाया था। और महाराष्ट्र के अंदर दूसरे और कौन से प्रोटेक्टेड एरियाज हैं, संजय गांधी नेशनल पार्क, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, महाराष्ट्र में ये सब चीजें हैं, tiger reserve, wild life sanctuary, तो ये आप थोड़ा ध्यान में रखना। इसके अलावा अगर हम लोग बात करें Tadoba Andhari tiger reserve, Koyna wild life sanctuary, Bor wild life sanctuary, Umred Pauni Karhandla wild life sanctuary, इसके अलावा हमें देखने को मिलता है सह्याद्री टाइगर रिजर्व, इसके अलावा मेलघाट टाइगर रिजर्व, इसके अलावा नवेगांव नेशनल पार्क, ठीक है। तो ये पॉइंट्स आप थोड़ा सा ध्यान में रखना, ये आ सकते हैं। अब <clears throat> इंपॉर्टेंट चीज की बात करते हैं इको सेंसिटिव जोन की। इको सेंसिटिव जोन होते क्या है, तो ये भी जानो आप। इको सेंसिटिव जोन्स या फिर इकोलॉजिकली फ्रेजाइल एरियाज ये होते हैं, ऐसे एरियाज जिनको प्रोटेक्शन की आवश्यकता होती है, और ये नेशनल पार्क, प्रोटेक्टेड एरियाज या वाइल्ड लाइफ सेंचुरी के 10 किलोमीटर, ये पॉइंट ध्यान में रखने का है।
कि इको सेंसिटिव जोन जो है <clears throat> वो प्रोटेक्टेड एरियाज के कितने किलोमीटर के पास में हम लोग को देखने को मिलते हैं। तो जैसे कि एक प्रोटेक्टेड एरिया है उसके 10 किलोमीटर्स का जो डिस्टेंस होता है वो इको सेंसिटिव जोन का बताया जाता है। यानी कि किसी एरिया को अगर इको सेंसिटिव जोन डिक्लेयर कर दिया तो उसके 10 किलोमीटर के एरियाज पर किसी भी प्रकार की डेवलपमेंटल एक्टिविटीज नहीं होंगी। इन इन केस अगर वो जगह सेंसिटिव है, वहां पर सेंसिटिव कॉरिडोर्स हैं जहां पर जैसे कि <clears throat> एक हम लोग को हैबिटेट देखने को मिल रहा है एलिफेंट का, दूसरा हैबिटेट है, तो उसके बीच का एरिया जो है जिसपे एलिफेंट जो है वो मूव करते हैं, दूसरे स्पीसीज मूव करते हैं, तो ये सेंसिटिव एरियाज हैं, सेंसिटिव कॉरिडोर्स इस प्रकार के हम लोग को देखने को मिलते हैं, <clears throat> राइट। या कनेक्टिविटी है या इकोलॉजिकली इंपॉर्टेंट पैचेस वहां पर है या लिंकेजेस को लेकर एक क्रूशियल एक इंपॉर्टेंट लैंडस्केप है, तो उसमें ऐसे एरियाज पर इवन ये 10 किलोमीटर की जो लिमिट है वो बढ़ाई भी जा सकती है, राइट, इको सेंसिटिव जोन में। तो ये वाली चीज भी आप लोग को थोड़ा सा पता होना चाहिए। इको सेंसिटिव जोन को नोटिफाई कौन सी मिनिस्ट्री करती है, यानी कि कौन सी मिनिस्ट्री घोषणा करती है कि ये फलाना एरिया इको सेंसिटिव जोन होगा, तो वो ministry of environment forest and climate change और Environment प्रोटेक्शन एक्ट 1986 के अंडर ये पावर जो है वो मिली हुई है इस मिनिस्ट्री को। मेन एम क्या है, तो नेशनल पार्क और वाइल्ड लाइफ सेंचुरी के आसपास की आसपास में एरियाज में होने वाली एक्टिविटीज को रेगुलेट करना, राइट, इस प्रकार से कि उस एक्टिविटी के कारण किसी प्रकार का नेगेटिव इंपैक्ट इस वाइल्ड लाइफ सेंचुरी या नेशनल पार्क को ना पड़े, राइट, क्योंकि वहां का जो इकोसिस्टम जो होता है उसको प्रोटेक्ट करने की आवश्यकता, वहां पे प्रजातियां होती हैं, अगर आसपास माइनिंग्स होंगी या किसी प्रकार की ऐसी एक्टिविटी होगी जो कि खतरा है, राइट, Environment के लिए, तो वो अलाउ नहीं की जाती, राइट। और एक्टिविटीज कौन सी कौन सी रेगुलेट की जाती हैं, तो जो बैंड होती हैं एक्टिविटीज उसमें हम लोग को माइनिंग देखने को मिलता है, सॉ मिल्स हम लोग को देखने को मिलती हैं, राइट। इसके अलावा इंडस्ट्रीज हो गई जो कि पोल्यूशन करती हैं, जैसे air water soil noise pollution जो इंडस्ट्री करती है। Even major hydro electric projects को स्टैब्लिश करने के लिए भी मना किया जाता है, राइट। कमर्शियल उपयोग वुड का नहीं होना चाहिए, यानी कि पेड़ वगैरह नहीं काटने। टूरिज्म एक्टिविटी जैसे कि हॉट एयर बलून्स वहां पर नहीं उड़ने चाहिए, जैसे होता है ना कि जिसपे लोग जाते हैं, आपने देखा वो बड़ा सा बलून होता है उस पर लोग सैर करते हैं, ऊपर जाते हैं, राइट। और नेशनल पार्क के ऊपर से नहीं जाना चाहिए, ये सब चीजें। और किसी प्रकार का सॉलिड वेस्ट या किसी प्रकार के हजार्डस सब्सटेंस का प्रोडक्शन वहां पर नहीं होना चाहिए, यानी कि ऐसे पर्टिकुलर प्रोडक्ट्स जो कि टॉक्सिक नेचर के होते हैं, जहरीले होते हैं, तो उसको प्रोड्यूस नहीं करना है इनके आसपास। और कौन सी ऐसी एक्टिविटी है जिसपे परमिशन लेने की आवश्यकता होती है, जैसे कि पेड़ वगैरह अगर वहां पे गिराना है होटल को स्टैब्लिश करने के लिए, रिजॉर्ट्स को बनाने के लिए, तो उसके लिए परमिशन चाहिए होती है। अगर नेचुरल वाटर का कमर्शियल उपयोग किया जा रहा है या फिर वहां पर इलेक्ट्रिक केबल्स लगाई जा रही है या फिर मतलब एग्रीकल्चर सिस्टम में चेंज लाने के लिए कुछ ऐसी चीज की जा रही है, राइट, वहां पर उस एरिया पे, तो उसकी परमिशन लेनी पड़ती है। जहां पर हैवी टेक्नोलॉजी जैसे कि पेस्टिसाइड्स वगैरह उसको अडॉप्ट करना है, राइट, या रोडों को चौड़ी करनी है, तो ये सब परमिशन लेनी पड़ती है।
और कौन सी एक्टिविटी परमिटेड होती है, जैसे कि एग्रीकल्चर जो ऑलरेडी चलता हुआ आ रहा है नई जगह पर, जैसे कि नई जगह पर पेड़ों को काटकर वहां पर उस एरिया को फार्मलैंड बना रहे हैं तो उसके लिए परमिशन लेनी है, बट ऑलरेडी वहां पर एरिया अलॉटेड है एग्रीकल्चर के लिए, उस पर अगर खेती हो रही है तो अलाउड है, या हॉर्टिकल्चर की प्रैक्टिस अलाउड है, रेन वाटर हार्वेस्टिंग अलाउड है, ऑर्गेनिक फार्मिंग अलाउड है, रिन्यूएबल एनर्जी सोर्सेज का उपयोग कर सकते हैं, उसके लिए कोई परमिशन नहीं लेनी है, ग्रीन टेक्नोलॉजी का सभी एक्टिविटीज के लिए अगर उपयोग कर रहे हैं तो उसके लिए कोई परमिशन नहीं लेनी है। बट उसके अलावा जिस चीज की परमिशन लेनी है उसके बारे में मैंने आपको बताया, और जो चीज बैंड, बैंड है बिल्कुल नहीं अलाउ की जा सकती उसके बारे में मैंने आपको बता दिया। इसके फायदे क्या होते हैं? <clears throat> अर्बनाइजेशन के इंपैक्ट को मिनिमाइज करना, रोकना, दूसरी डेवलपमेंटल एक्टिविटीज को रोकना जो कि उस एरिया पर नुकसान पहुंचा सकती है। इको सेंसिटिव जोन, जोन ऐसे एरिया को डिक्लेयर कर दिया जाता है जिससे कि इस प्रकार की एक्टिविटीज का इंपैक्ट जो है वो ना पड़े, राइट। प्रोटेक्टेड एरियाज पर ये ट्रांजिशन जोन का भी जो है वो काम करती है, जैसे कि हाई प्रोटेक्शन से लेकर लेसर प्रोटेक्शन के एरिया के बीच पर काम करती है। जैसे कि एक एरिया है जिसको बहुत ज्यादा प्रोटेक्शन की आवश्यकता है, एक एरिया है जिसको कम प्रोटेक्शन की आवश्यकता है, तो जिसको बहुत ज्यादा प्रोटेक्शन की आवश्यकता है उसके पास जो है एक वो लगा दिया, मतलब इको सेंसिटिव जोन जो है वो उसको बना दिया। तो ये क्या है, ये ट्रांजि-, ट्रांजिशन जोन हम लोग को देखने को मिलता है कि जिन एरिया को प्रोटेक्शन की आवश्यकता नहीं है, जिसको प्रोटेक्शन की आवश्यकता है उसके बीच का एरिया हो गया ये वाला, राइट। तो ये वाली चीज भी जो है वो प्रोवाइड कराती है और ये मदद करती है eco sensitive zone in situ conservation के लिए। देखो इन सीटू और एक्स सीटू कंजर्वेशन के बारे में मैंने आपको ऑलरेडी पढ़ा चुका हूं, फिर से एक बार मैं आपको बता देता हूं कि इसमें मेन डिफरेंस क्या है। तो देखो इन सीटू कंजर्वेशन यानी कि एक एरिया, ठीक है, एक एरिया है, यहां पर पेड़ पौधे हैं, फॉरेस्ट है, ठीक है। अब इस एरिया को, इसी एरिया को अगर प्रोटेक्शन देनी है तो वो इन सीटू में आ जाएगा, बट एक्स सीटू में मतलब क्या होता है कि एक एरिया है जो पूरी तरह से तबाह हो रहा है, उसमें मौजूद जो प्रजाति है उनको हमें कंजर्व करना है, बचाना है, तो उसके लिए एक अलग से एरिया जो है वो बना दिया जाता है, सेम उसी प्रकार का हैबिटेट तैयार किया जाता है जिस तरीके के हैबिटेट को, जिस तरीके के एनवायरमेंट को, एनवायरमेंट की आवश्यकता होती है प्रजातियों को प्रोटेक्ट करने के लिए, तो वो एक्स सीटू कंजर्वेशन में आ जाता है। बट देखो हम लोग क्या करते हैं, उसी एरिया को प्रोटेक्ट करने की कोशिश करते हैं इको सेंसिटिव जोन के थ्रू, तो इसलिए वो इन सीटू कंजर्वेशन में भी मदद करती है, राइट। तो जो कि एंडेंजर्ड स्पीसीज जो होते हैं, लुप्त होने वाली प्रजाति जो होती है जिनके ऊपर खतरा होता है लुप्त होने का, तो उनके प्रोटेक्शन के लिए होती है उनके खुद ही के नेचुरल हैबिटेट में, खुद ही के नेचुरल हैबिटेट, वही चीज मैंने भी आपको समझाने की कोशिश करी। For example one horn rhinoceros जो हम लोग को काजीरंगा नेशनल पार्क आसाम के अंदर देखने को मिलते हैं, तो ये भी ध्यान में रखना, ये नेशनल पार्क कहां पर है, आसाम में, राइट। तो इनके, इनके प्रोटेक्शन के लिए हम लोगों ने उस नेशनल पार्क को कंजर्व करके रखा हुआ है, क्योंकि वहीं पर ही हम लोग को देखने को मिलता है कि राइनोसोरस पाए जाते हैं। अब राइनोसोरस की प्रजाति जो है वो लुप्त ना हो जाए, इसलिए उसको वही Environment हम लोग प्रोवाइड करा रहे हैं जिस Environment पे वो रहना चाहते हैं, राइट। उसके लिए अलग से हम लोग Environment नहीं प्रोवाइड करा रहे हैं, राइट। तो वो होता है इन सीटू कंजर्वेशन। और इको सेंसिटिव जोन जो है वो फॉरेस्ट के कटने से उस रोक, रोकते हैं, यानी कि फॉरेस्ट जो है, मनुष्य जो है वो फॉरेस्ट को खत्म ना कर दे, उस पर रोक लगाते हैं, और मैन एनिमल कॉन्फ्लिक्ट ना हो, मनुष्य की दूरी कर देते हैं एनिमल से, राइट, जिससे कि किसी प्रकार का कॉन्फ्लिक्ट हम लोग को इस प्रकार का ना देखने को। और इससे जुड़ी क्या चिंताएं हैं, तो क्लाइमेट चेंज को लेकर के आज की डेट में हम लोग को पूरे दुनिया भर का टेम्परेचर जो बढ़ता हुआ नजर आ रहा है, इसके कारण से इसके ऊपर स्ट्रेस क्रिएट हो गया इकोलॉजिक इकोलॉजिकली सेंसिटिव जोन के ऊपर एक प्रकार का स्ट्रेस जो है वो बन गया है, राइट। लोकल कम्युनिटीज की अगर हम लोग बात करें, जैसे कि स्लैश एंड बर्न एग्रीकल्चर की टेक्निक्स हम लोग को देखने को मिलती है जो उपयोग में ली जाती है, राइट। तो इसके कारण से पॉल्यूशन जो है वो इंक्रीज हो रहा है, पॉल्यूशन बढ़ता जा रहा है, डिमांड बढ़ रही है फायरवुड की, राइट, फॉरेस्ट प्रोड्यूस की, और इसके अलावा और भी हम लोग को प्रोटेक्टेड एरियाज के ऊपर प्रेशर देखने को मिल रहा है जो कि बन रहा है लोकल कम्युनिटी के कारण। तो ये वाली चीजें, यानी कि लोकल कम्युनिटी आसपास में रहने वाले जो लोग हैं वो यहाँ पर आकर पेड़ों वगैरह को काटने लगते हैं, राइट। तो उसके कारण भी खतरा जो है वो बढ़ता है, क्योंकि उनको मना नहीं किया जा सकता, लोकल कम्युनिटीज है वहाँ की, लोकलाइट्स वहीं पर रह रहे हैं, राइट, तो उनको एकदम से निकाला नहीं जा सकता। तो ये भी एक वजह है, तो उसके कारण भी एक इशू हम लोग को इस प्रकार का देखने को मिलता है। अब देखो 5G का ट्रायल आप लोग को पता ही है कि इससे रिलेटेड न्यूज हम लोग को देखने को मिल चुकी है। 5G का ट्रायल जो है वो शुरू हो गया है, राइट, पता होगा आप लोगों को। तो डिपार्टमेंट ऑफ टेलीकम्युनिकेशन डीओटी, इसने परमिशन दी है। अच्छा, एक क्वेश्चन, डीओटी जो है वो किस मिनिस्ट्री के अंडर आती है, जरा नीचे कमेंट बॉक्स पर लिखकर बताइए। तो डिपार्टमेंट ऑफ टेलीकम्युनिकेशन ने परमिशन दी है टेलीकॉम सर्विस प्रोवाइडर्स को कि वो ट्रायल जो है वो शुरू कर दें 5G का, राइट, और उससे जुड़ी जो एप्लीकेशन यानी कि जो भी इंस्ट्रूमेंट्स इक्विपमेंट्स जो लग रहे हैं उसको आप लगाना शुरू कर दें। और आपको मैं थोड़ी सी जनरल जानकारी देना चाहूंगा 5G के बारे में। तो 5G 4G से जो है वो किस प्रकार से अलग है, और 5G में मेन चीज जो आपको ध्यान में रखनी है कि 5G में इक्विपमेंट्स की बहुत ज्यादा आवश्यकता है। इसको कुछ इस प्रकार से समझो, जैसे कि एक टावर एक स्क्वायर किलोमीटर के एरिया पर सफिशिएंटली जो है वो अपना नेटवर्क प्रोवाइड करा देता है, यानी कि सफिशिएंटली जो है वो सभी यूजर्स के लिए सफिशिएंट होता है एक टावर एक एरिया पर, ठीक है। अगर हम लोग, मैं मान के चलूँ कि एक जगह पर जो है वो पांच यूजर हैं, तो उन पांच यूजर के लिए एग्जाम्पल के तौर पर आपको समझा रहा हूँ, पांच यूजर यूजर के लिए एक टावर सफिशिएंट है। बट ये मान के चलो कि जहां पर 4G का एक टावर जितनी सर्विस प्रोवाइड करा रहा है, 5G में 10 टावर्स की आवश्यकता लगेंगी, ये राइट। बट हालांकि इनके जो इक्विपमेंट्स होते हैं वो छोटे होते हैं, यानी कि उतने बड़े इक्विपमेंट नहीं होते हैं 5G के, छोटे होते हैं, बट ज्यादा नंबर्स में हम लोग को देखने को मिलते हैं 4G के मुकाबले। तो ये वाली चीज भी आपको पता होनी चाहिए। अच्छा, कुछ लोग बोलते हैं, एक और बात मैं आपको बताना चाहता हूँ जो आप मेंस में उपयोग कर सकते हैं, जैसे कि आपने सुना होगा कुछ लोग बोलते हैं कि अरे यार ये 5G आएगा तो इससे रेडिएशन निकलेंगे, कितना नुकसान होगा। जैसे कि लोग 4G का बोलते थे, राइट, 3G का जैसे लोगों ने बोला कि यार मोबाइल से रेडिएशन निकलता है, ये टावर का जो रेडिएशन होता है। गाइस ये सब जो रेडिएशन जो होते हैं ना, ये नुकसान नहीं पहुंचाते हैं ह्यूमन को, ये सब इन रेडिएशन से ह्यूमन को नुकसान नहीं होता है। किन रेडिएशन से ह्यूमन को नुकसान होता है, तो वो जैसे कि एक्सरे हो गया, राइट, जैसे कि एमआरआई के अंदर जो है वो ह्यूमन की बॉडी से रेडिएशन जो है वो पास होता है, तो उससे नुकसान होता है। इन सब वेव से कोई नुकसान जो है वो ह्यूमन को नहीं पहुंचता, ऐसा साइंटिफिक स्टडी के थ्रू पता लग चुका है, राइट। तो ये वाली चीज भी आप लोग को पता होनी चाहिए कि इससे एज सच कोई ह्यूमन को नुकसान नहीं है, राइट, उस, उसकी तबीयत नहीं खराब होगी, राइट। तो ये वाली चीज है। और देखो आपको ये भी पता होगा चाइना की जैसे कंपनी है हुआवे, राइट, ZTE, right, तो ये कंपनी जो है उसको हम लोगों ने मना कर दिया है कि वो जो है वो ऑपरेट नहीं करेगी, 5G की सर्विसेज हम लोग इन चाइनीज कंपनी से नहीं लेंगे। क्यों मना किया उसके बारे में मैंने आपको बताया था कि ये सब कंपनीज के अंडर चाइनी, चाइना की सरकार के शेयर हैं, ठीक है। अगर नहीं भी होते तो भी अगर चाइना की कंपनी जो होती है ना, और चाइना की बिल्कुल इसमें जैसे रूल्स होते हैं ना कि एक कंपनी को डोमेस्टिक रूल्स क्या-क्या फॉलो करने पड़ेंगे, तो चाइना के अंदर ऐसा है कि चाइना में जो भी कंपनी स्टैब्लिश होगी उनके एमओयू में बाकायदा लिखा हुआ है कि उस कंपनी को जब भी, भी चाइनीज गवर्नमेंट उस कंपनी से कोई भी डेटा अगर मांगती है तो वो कंपनी मना नहीं कर सकती चाइनीज गवर्नमेंट को। अगर मना करेगी तो फिर उसको जो है वो छोड़ना ही पड़ेगा बिजनेस, यानी कि वो फिर ऑपरेट नहीं कर पाएगी, उसको मौका नहीं दिया जाएगा ऑपरेट करने का। तो ये सब जो कंपनी है चाइना के अंदर जो भी कंपनी होती है उस, वो उसके ऊपर बाउंडेशन होता है उनके एग्रीमेंट्स के तहत, ठीक है। तो चाइना के अंदर हम लोग को क्या देखने को मिलता है कि आज की डेट में चाइना स्पाई करने के उसके ऊपर आरोप लगे हुए हैं, मतलब कि वो निगरानी रखता है लोगों के ऊपर। तो 5G technology के थ्रू वो बुरी तरह से निगरानी रख सकता है, राइट, बिना यूजर को पता लगे इनके इक्विपमेंट्स के थ्रू स्पाई कर सकता है, खुफिया इंफॉर्मेशन, हमारी इंटेलिजेंस की इंफॉर्मेशन जो है वो चुरा सकता है। तो ये हमारे लिए खतरा बन सकता है, तो इसलिए हमने इसको अलाउ नहीं किया। और चाइना के साथ हमारे संबंध भी ऑलरेडी खराब थे, तो वो भी एक वजह थी जिसके कारण अलाउ नहीं किया। बट टेक्निकल वजह यही है, स्पाई होने का खतरा है, राइट। और ये सिर्फ हमें ही नहीं है, डेवलप कंट्रीज को भी है, वेस्टर्न कंट्रीज को भी है, क्योंकि इस प्रकार की रिपोर्ट आ चुकी है कि चाइना जो है वो अपने इक्विपमेंट्स के थ्रू, अपनी कंपनीज के थ्रू जो है वो लोगों के ऊपर निगरानी रखने का काम करता है, स्पाइंग का काम करता है, राइट। ट्रायल से जुड़ी कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स के बारे में अगर हम लोग डिस्कस करें तो इनिशियल फेज में ये ट्रायल जो है वो छह महीने के लिए कंडक्ट किए जाएंगे। इसमें दो महीने का पीरियड जो होगा उसमें खरीदारी होगी और इक्विपमेंट को सेटअप किया जाएगा दो महीने के पीरियड में। और <clears throat> ये टेलीकॉम सर्विस प्रोवाइडर जो हैं उन्हें टेस्ट करना होगा और सेटअप करना होगा अर्बन एरियाज पे, शहरी क्षेत्र पे, सेमी अर्बन एरियाज पे, एज वेल एज गांव क्षेत्र पे अपने इक्विपमेंट्स को टेस्टिंग उनकी होगी और सेटअप करना होगा। टेलीकॉम सर्विस प्रोवाइडर को <clears throat> प्रोवाइड किया जा रहा है एक्सपेरिमेंटल स्पेक्ट्रम, उनको स्पेक्ट्रम दिया जा रहा है एक्सपेरिमेंट करने के लिए, राइट, अलग अलग बैंड्स के, जैसे कि 3.2 गीगाहर्ट्ज, 3.67 <clears throat> गीगाहर्ट्ज, राइट, मिलीमीटर वेव बैंड भी प्रोवाइड किया जा रहा है 24.25 गीगाहर्ट्ज का, और इसके अलावा 28.5 गीगाहर्ट्ज का प्रोवाइड किया जा रहा है। और भी कुछ वेव बैंड भी इनको प्रोवाइड किया जा रहा है जिस पर ये टेस्ट जो है वो कर सकें टेक्नोलॉजी का। फिर बाद में आकर ऑक्शनिंग होगी, राइट, यानी कि फिर ये खरीदेंगी कंपनीज वगैरह, उनको अलॉट किए जाएंगे स्पेक्ट्रम, राइट। और इस टेक्नोलॉजी का उपयोग किस प्रकार से किया जाएगा, तो टेलीकॉम सर्विस प्रोवाइडर जो है ये कंडक्ट करेंगे ट्रायल को 5G आई टेक्नोलॉजी का उपयोग करते हुए। जो 5G टेक्नोलॉजी है उसके अलावा 5G आई टेक्नोलॉजी का भी उपयोग किया जाएगा। 5G आई टेक्नोलॉजी एक और नई चीज आप सीखो, राइट। तो 5G आई टेक्नोलॉजी जो है इसको इंडिया ने सपोर्ट किया है और अप्रूव किया है इस चीज को, इस टेक्नोलॉजी को इंटरनेशनल टेलीकम्युनिकेशन यूनियन के द्वारा, जो कि यूनाइटेड नेशन की स्पेशलाइज्ड एजेंसी है इंफॉर्मेशन एंड कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी की, राइट। और एप्लीकेशन जैसे कि telemedicine, tele education, right, augmented या वर्चुअल रियलिटी, ए, ए आर या वी आर वाली technology, drone based agriculture monitoring वाली टेक्नोलॉजी, ये टेस्ट हो सकती है इन एप्लीकेशन के ऊपर, इस फाइव जी आई टेक्नोलॉजी के ऊपर। और डेटा जो जनरेट होता है वो <clears throat> ट्रायल्स के दौरान वो इंडिया के अंदर स्टोर किया जाएगा और उसको चेक किया जाएगा, देखा जाएगा। फाइव जी आई टेक्नोलॉजी जो है वो आई I T Madras के द्वारा बनाई गई, centre of excellence in wireless technology IIT Hyderabad, इनने मिलकर, यानी कि इन दोनों ने मिलकर जो है वो इसका, इसको शुरू किया, इसको डेवलप किया। और फाइव जी टावर्स और रेडियो नेटवर्क्स को एक लार्जर रीच प्रोवाइड कराने का काम करती है। जैसे कि फाइव जी, मैंने आपको बताया ना कि फोर जी के मुकाबले फाइव जी के ज्यादा टावर, ज्यादा इक्विपमेंट्स लगेंगे, तो ज्यादा लोगों तक उसकी रीच पहुँच सके तो वो फाइव जी आई टेक्नोलॉजी ये प्रोवाइड कराएगी। तो ये पॉइंट यहाँ पर ध्यान में रखने का है कि फाइव जी आई टेक्नोलॉजी का उपयोग क्या है, तो रीच बढ़ाने का उपयोग है, राइट, फाइव जी टावर का। और <clears throat> फाइव जी ट्रायल्स की आवश्यकता क्या है गाइस, तो टेलीकॉम मार्केट हमारे इंडिया का है वो सिर्फ तीन प्राइवेट टेलीकॉम कंपनीज के पास ही आज की डेट में हम लोग को देखने को मिल रहा है, राइट। और <clears throat> बाकी कंपनीज ने सरेंडर कर दिया या फिर उनके पास कोई इन्वेस्टमेंट था नहीं। जियो के आने के बाद तो ऑब्वियस बात है कि काफी सारी कंपनी जो है वो बंद हो गई, मर्ज हो गई, हम लोग को देखने को मिला। दो ही हमारी सरकारी कंपनी चल रही है, एम टी एन एल और B S N L, Bharat Sanchar Nigam limited, right, जो कि आज की डेट में सर्वाइव कर रही है, बट वो लॉसेस बना रही है। बट ऐसा नहीं है, अभी कुछ समय पहले एक न्यूज ये भी आई थी कि बी एस एन एल ने प्रॉफिट बनाना अब शुरू कर दिया है। हालाँकि ये सर्वाइव तो कर रही है, बट ये कह रहे हैं कि लॉसेस ये करती हैं, बट ऐसा नहीं है, अभी थोड़ा समय जो है वो चेंज हो गया है। तो ये वाली चीज भी आपको पता होनी चाहिए। और हर एक टेलीकॉम कंपनी जो है उसके पैसे भी, उनका रेवेन्यू भी जो है वो बढ़ जाए, उसके लिए बताया गया कि टेलीकॉम कंपनीज को जो है वो, अ, बोला है कि टेलीकॉम कंपनी जो है वो ऑफर कर सकती है नई five G technology as soon as possible, कि जिससे कि वो अपने रेवेन्यू को जो है वो इंक्रीज कर सके, ठीक है। और चाइनीज टेलीकॉम कंपनी जो इंडिया में है, तो आपको बता दें कि इंडिया की टेलीकॉम मिनिस्ट्री ने जो है वो चाइनीज इक्विपमेंट मेकर्स जैसे कि हुआवे, ZTE, तो इनको हटा दिया है कि इनको बोल दिया कि इनके इक्विपमेंट्स का उपयोग नहीं किया जाएगा। और आपको पता होगा कि, अ, एक लिस्ट जो है वो जारी करी थी हमारी सरकार ने, जिसमें मेंशन किया था कि किन किन कंपनीज जो है, जो ट्रस्टेड कंपनीज है, किन से ये टेलीकॉम कंपनीज जो है वो डील कर सकती है। यानी कि टेलीकॉम कंपनीज को पहले ही लिस्ट दे, देकर बता दिया गया था कि आप इन कंपनी के साथ ही सिर्फ डील करेंगे, इसके अलावा आप किसी और कंपनी के इक्विपमेंट अगर यूज करते हैं तो फिर <clears throat> आपको अलाउ नहीं किया जाएगा फाइव जी, अ, को शुरू करने में, क-, करने के लिए, ठीक है। तो ये वाली चीज हम लोग को देखने को मिली थी। और यूनाइटेड स्टेट्स ने कहा है कि हुआवे जो है वो, जैसे मैंने आपको बताया, स्पाइंग के लिए उपयोग करती है, पूरी चीज मैंने आपको पहले ही समझा दी थी, राइट, कि अपने फाइव जी इक्विपमेंट के थ्रू वो स्पाई कर रही है। और उसके फेडरल कम्युनिकेशन कमीशन जो हम लोग को देखने को मिलता है, इवन उसने भी ऑर्डर किया था कि यूनाइटेड स्टेट्स की टेली, टेली कम्युनिकेशन कंपनी जो है इसने हुआवे इक्विपमेंट्स को हटा दिया है अपने नेटवर्क से। और आपको बता दें इंडिया ने एज सच कोई बैन तो अनाउंस नहीं किया है कि बैन कर दिया जाएगा। जैसे मैंने आपको बताया ना, इंडिया ने एक लिस्ट दे दी थी कि इनके साथ आपको डील करना है, मतलब कि कुल मिलाकर हुआवे और उसको बाहर कर दिया था। बट हम लोगों ने ऐसा इनको बैन नहीं किया, क्योंकि आज भी इनके जो मोबाइल प्रोवाइडर्स के इक्विपमेंट जो है वो आज भी सप्लाई होते हैं, राइट। हुआवे के आपने देखे होंगे काफी सारे इक्विपमेंट्स आज भी हम लोग को देखने को मिलते हैं, बट सरकार ने रिस्ट्रिक्शंस लगा दिया, राइट, सिक्योरिटी को ध्यान में रखते हुए। तो ये वाली चीज जैसे मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया था, बट ये चीज ध्यान में रखना, बैन नहीं किया है, बट हमने लिस्ट बता दी थी कि इनसे बस आपको परचेज करना है। मतलब कुल मिला के बात ये थी कि हमने उसको हटा दिया था। और <clears throat> दिसंबर 2020 में ये वही वाली बात यहाँ पर आर्टिकल में मेंशन है कि दिसंबर 2020 में सरकार ने कहा था कि वो आइडेंटिफाई करेगी ट्रस्टेड सोर्सेज को टेलीकॉम गियर्स की, और उसने करके प्रोवाइड करा दी थी, एक लिस्ट प्रोवाइड करा दी थी कि जिस जिसके थ्रू, यानी कि जिस कंपनीज के एक लिस्ट दे दी थी जिनके थ्रू उन टेलीकॉम कंपनीज को परचेस करना इक्विपमेंट्स। और जो नए प्रोक्योरमेंट रूल है, जो नई खरीद नियम जो हम लोग को देखने को मिल रहे हैं, वो लागू हो जाएंगे जून 2021 से, और उसमें इंडियन नेटवर्क प्रोवाइडर्स हैं जो हैं उनको रिस्ट्रिक्ट कर दिया जाएगा कि वो कुछ ही सर्टेन टाइप ऑफ इक्विपमेंट्स को परचेस कर सकते हैं ट्रस्टेड सोर्सेज से, जिसकी लिस्ट जो है हम लोग को देखने को मिल रहा है, जिसकी लिस्ट जो है वो प्रोवाइड कर दी गई है। इसमें इवन बैंड सप्लायर जो है उनकी लिस्ट भी शामिल करने की बात की गई है, बट अभी इनिशियली एक लिस्ट तो आ चुकी है, राइट। 5G technology की के कुछ फीचर्स आप जान लो तो बैंड जो होते हैं 5G technology में तो वो तीन बैंड्स होते हैं। तो ये प्रीलिम्स के लिए थोड़ा सा ध्यान में रखना कि 5G technology में तीन बैंड्स हम लोग को देखने को मिलते हैं, लो, मिड और हाई फ्रीक्वेंसी स्पेक्ट्रम के, और सभी के यूसेज जो होते हैं वो कुछ लिमिटेशंस के आधार पर हम लोग को देखने को मिलते हैं, राइट। और लो बैंड स्पेक्ट्रम की अगर हम लोग बात करें गाइस तो ये बेसिकली 100 Mbps megabyte पर सेकंड की स्पीड जो है वो ऑफर करता है, ये भी हाई स्पीड ऑफर करता है, राइट। 100 Mbps की स्पीड ऑफर करने की बात करता है। मिड बैंड जो है इसमें हम लोग को देखने को मिलता है कि ये लो बैंड से ज्यादा स्पीड जो है वो ऑफर करता है, बट कुछ उसमें भी लिमिटेशन हम लोग को देखने को मिलती है। हाई बैंड स्पेक्ट्रम जो होता है वो बहुत एक्सट्रीमली हाई स्पीड ऑफर करने की बात करता है। तो ये पूरा खेल जो है वो स्पीड का हम लोग को और लेटेंसी का भी देखने को मिलता है। इसके अलावा LTE अपग्रेडेड इसमें हम लोग को देखने को मिलेगा, LTE long term evolution. तो LTE का फुल फॉर्म आ जाए तो लॉन्ग टर्म इवोल्यूशन, आप थोड़ा सा ध्यान में रखिएगा। तो ये इसका मोबाइल ब्रॉडबैंड नेटवर्क में अपडेटेड वर्जन बताया जा रहा रहेगा। इंटरनेट की स्पीड और एफिशिएंसी बढ़ जाएगी। हाई बैंड स्पेक्ट्रम 5G का जो हमें देखने को मिलेगा उसमें स्पीड जो होगी वो 20 गीगाबाइट पर सेकंड की हमें देखने को मिलेगी। जैसे कि आज की रेट में 4G के अंदर एक गीगाबाइट एक जीबीपीएस की स्पीड तक हमें मिलती है मैक्सिमम स्पीड, बट वो 20 जीबीपीएस की स्पीड जो है वो प्रोवाइड कराएगा। और 5G के अंदर बहुत शानदार चीज ये है कि तीन गुना ज्यादा स्पेक्ट्रम इसका एफिशिएंट होगा और अल्ट्रा लो लेटेंसी होगी। अब ये लेटेंसी क्या है इस चीज को भी थोड़ा सा आप समझ लो। देखो सिंपल और आसान भाषा में लेटेंसी का मतलब ये होता है कितनी जल्दी एप्लीकेशन रिस्पॉन्ड करती है, या फिर अगर आप वेबसाइट को किसी ओपन करते हो तो आपने वेबसाइट पे एंटर पे क्लिक किया और कितनी देर में वो ओपन हो रही है, उस टाइम को जो है वो लेटेंसी हम लोग बोलते हैं। तो इसमें अल्ट्रा लो लेटेंसी है।
अब 5G में अल्ट्रा लो लेटेंसी क्यों लाई गई है? क्योंकि देखो आने वाला जो समय है, आप जानते हैं कि वो जैसे कि अभी हमने कुछ दिनों पहले डिस्कस किया था कि यूके के अंदर ड्राइवरलेस कार्स को अप्रूव कर दिया गया है, सेल्फ ड्राइविंग कार को, कि बिना किसी ड्राइवर के कार ऑटोमेटिक चलेगी, है ना, वो अप्रूवल मिल गया है यूके के अंदर। अभी कुछ दिनों पहले हमने डिस्कस किया था, याद आ रहा है? इंडिया में भी ऐसा होगा आने वाले समय में, हम लोग ये सब भी चीजों को यूज करने वाले हैं आने वाले टाइम में। तो 5G हमें क्या हेल्प करेगी कि 5G के अंदर लेटेंसी काफी लो होगी, मतलब कि वो कार जो है अगर वो कनेक्टेड है नेटवर्क से, और ऑब्वियस ही बात है सेल्फ ड्राइविंग कार नेटवर्क से कनेक्टेड ही रहेगी, तो उस समय अगर उसको हल्का सा भी, यानी कि अगर कुछ सेकंड भी अगर उसको डेटा नहीं मिल पा रहा है, कुछ सेकंड का भी अगर उसमें लैप्स आ गया तो बड़ी दुर्घटना हो सकती है, राइट, यानी कि एक्सीडेंट तक हो सकता है, क्योंकि बात है सेल्फ ड्राइविंग कार की, वो अगर उसको प्रॉपर नेटवर्क अगर टाइम पर नहीं मिल पा रहा है तो ऑब्वियसली कार चलते हुए रोड पे चल रही है, राइट, यानी कि गाड़ियां वगैरह आ जा रही हैं, लोग वगैरह आ जा रहे हैं, राइट, तो उसके अगर सेंसर रिस्पॉन्ड अगर नहीं कर पाए प्रॉपर टाइम में नेटवर्क की कमी के कारण या फिर लेटेंसी के कारण, हाई लेटेंसी के कारण, तो एक्सीडेंट हो जाएगा। बट यहाँ पर अल्ट्रा लो लेटेंसी ये प्रोवाइड कराने का दावा करती है 5G। तो ये इसके फायदे हैं, क्योंकि 5G किससे जुड़ी हुई है? इंटरनेट ऑफ थिंग्स हम लोग 5G के थ्रू जो है वो शुरू करेंगे, पता नहीं वाली बात, अलग-अलग डिवाइस को एक चीज से जो है वो कनेक्ट कर देंगे, एक नेटवर्क से जो है वो कनेक्ट करके ऑपरेट कर सकेंगे मल्टीपल डिवाइस को। तो ये इसका फायदा हम लोग को, अ, 5G के थ्रू देखने को मिलेगा, राइट। लेटेंसी क्या है, वही चीज मैंने अभी आपको पूरा समझा दी है कि amount of time data takes to travel between source and destination. जैसे कि आपने कमांड किया, कमांड करने के बाद कितना टाइम लग रहा है उसको डेस्टिनेशन तक पहुंचने में, यानी कि रिस्पॉन्ड करने में, ये वाली बात। और यूटिलिटी 5G application की क्या है, तो ट्रिगर फोर्थ, फोर्थ इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन इसमें हमें देखने को मिलेगा, यानी कि, अ, चौथा इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन को ये ट्रिगर करेगी। इसमें इंटरनेट ऑफ थिंग्स होगा, क्लाउड होगा, big data, artificial intelligence, edge computing, 5G जो है वो इस प्रकार की फोर्थ इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन के लिए जो है वो काफी फायदेमंद होगी, राइट। और रियल टाइम रिले इंफॉर्मेशन का हम लोग को देखने को मिलेगा, जो प्राइमरी एप्लीकेशन 5G की जो होंगी, तो इसके अंदर जो सेंसर वगैरह जो होंगे, तो वही चीज रियल टाइम रिले इंफॉर्मेशन का प्रोवाइड तुरंत जो है वो कर सकते हैं ये, राइट। तो ये वाली चीज हम लोग को देखने को मिलेगी। इसमें जैसे कि जो फील्ड्स है मैन्युफैक्चरिंग की, कंज्यूमर ड्यूरेबल्स की, एग्रीकल्चर की, तो उनमें रियल टाइम रिले प्रोवाइड कराने का, अ, दावा करती है ये कि बिल्कुल जो भी एक्टिविटी हो रही है उसका रियल टाइम, बिल्कुल रियल टाइम एग्जैक्ट टाइम पर पूरी इंफॉर्मेशन, पूरा डेटा जो है वो अपलोड करने का दावा है इसका, right. Real time relay information, relay of information ये प्रोवाइड कराने का दावा करती है, राइट। अब देखो कितनी सारी चीजें हैं 5G से रिलेटेड, ये सब पॉइंट जो है वो आप मेंशन कर सकते हैं। इसके अगर आधे भी पॉइंट अगर आप मेंशन कर रहे हैं तो आपको मार्क्स मिलेंगे, सिलेक्शन पक्का है। एफिशिएंट ट्रांसपोर्ट इंफ्रास्ट्रक्चर, ट्रांसपोर्ट से रिलेटेड भी मैंने आपको पूरी चीज बता दी कि, अ, 5G जो है वो मदद करेगी, अ, इस प्रकार की टेक्नोलॉजी बनाने में, ड्राइवरलेस कार्स की टेक्नोलॉजी बनाने में, वही चीज मैंने आपको पूरी एक्सप्लेन कर दी है। इसके अलावा एक्सेसिबिलिटी सर्विस की वो इंप्रूव हो जाएगी, राइट, और बेहतर तरीके से लोग जो है वो सर्विस को उपयोग कर सकेंगे, जैसे कि mobile banking, health care services और बेहतर तरीके से एक्सेस कर सकेंगे इस नेटवर्क के थ्रू।
लोकल रिसर्च में इसमें फायदा मिलेगा, right. Local research and development ecosystem बनेगा, जैसे कि आपस में एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन, कंपनीज, राइट, और भी दूसरे लैब्स, राइट, और भी दूसरे साइंटिस्ट, अ, सेंटर्स, तो ये सब आपस में एक साथ कनेक्ट होकर एक प्रोजेक्ट पर काम कर सकेंगे, राइट, हाई स्पीड पर वो भी, राइट, रियल टाइम, ऐसा लगेगा रियल टाइम में सब साथ में मिलकर कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं, काम कर रहे हैं, इस प्रकार की चीज हो जाएगी। इसका इकोनॉमिक इंपैक्ट भी पड़ेगा, तो फाइव जी से एक्सपेक्टेशन ये है कि एक ट्रिलियन यूएस डॉलर इंडिया में इसका इकोनॉमिक इंपैक्ट 2035 तक देखने को मिलेगा। तो ये बेसिकली गवर्नमेंट का एक अपॉइंटेड पैनल था, तो 2018 में इसने अपनी रिपोर्ट जो है वो उसमें ये चीज मेंशन करी थी। If I am not wrong, ये जो पैनल था नितिन नीलेकानी जी का, ये पैनल हम लोग को देखने को मिला था, मेरे ख्याल से नीलेकानी जी का, उसको एक बार कंफर्म कर लीजिएगा, राइट। तो उसने ये अपनी रिपोर्ट इस प्रकार की बताई थी, राइट। अब आगे की बात करते हैं, पहला जनरेशन से लेकर फिफ्थ जनरेशन तक किस प्रकार से इवोल्यूशन हुआ। तो वन जी लॉन्च हुई थी नाइनटीन एटीज़ में, राइट। तो एनालॉग रेडियो सिग्नल पर इसने काम किया था और सिर्फ वॉइस कॉल इसमें हम लोग को देखने को मिलते थे, वन जी के अंदर वॉइस कॉल थे। फिर टू जी आई नाइनटीन नाइनटीज़ के अंदर, उसके दस साल के बाद इसने डिजिटल रेडियो सिग्नल्स का उपयोग किया, वॉइस और डेटा ट्रांसमिशन दोनों इसमें हम लोग को देखने को मिलता था। सिक्सटी फोर के बी पी एस का मात्र इसमें बैंडविड्थ हुआ करता था, याद आ रहा है। टू जी थ्री जी उस समय कितना धीरे धीरे करके नेट चलता था, नेट से एक फोटो भी ओपन हो जाती थी तो बड़ा मजा आता था देख कर कि अरे वाह यार ये देखो ये ओपन हो गया, राइट। गूगल पे सर्च कर, करते थे, कुछ फोटो वगैरह आ जाती थी, अच्छा लगता था, राइट। थ्री जी जो है दो हज़ार में आया, एक एम बी पी एस से दो एम बी पी एस की स्पीड ही ऑफर करता था, राइट। टेलीफोन के सिग्नल्स जो है उनको ट्रांसमिट करने की इसकी एबिलिटी थी, डिजिटाइज वॉइस में, वीडियो कॉल में या कॉन्फ्रेंस वगैरह भी करने में सक्षम था थ्री जी। फिर फोर जी, फोर जी आया, फोर जी के लिए तो एक रिवॉल्यूशन लेकर आ गया, राइट। यानी कि लोगों की एक तो फोर जी ने आदत भी बिगाड़ दी। आज की डेट में अगर यूट्यूब का वीडियो अगर हल्का सा भी अगर डिले होता है ना तो दिमाग खराब हो जाता है लोगों का। तो लोग फोर जी ने एक तरह से कहा जाए तो उसका नेगेटिव इंपैक्ट ये भी है कि पेशेंस लेवल जो था लोगों में, जैसे थ्री जी का यूज करते थे लोग आराम से धीरे धीरे बैठे रहते थे, अच्छा हाँ ठीक है ओपन हो रहा है धीरे धीरे कोई बात नहीं, होन दो होन दो। आज की डेट में पेशेंस लेवल की बैंड बजा दी है फोर जी ने, राइट। तो ये दो हज़ार नौ में लॉन्च हुआ था, हंड्रेड एम बी पी एस से लेकर वन जी बी पी एस तक की स्पीड ही ऑफर करता है और थ्री डी वी आर टेक्नोलॉजी पर इसने मतलब यानी कि अलाउ एक्सेसिबल बना दिया थ्री डी वी आर टेक्नोलॉजी को, वर्चुअल रियलिटी वाली टेक्नोलॉजी को। वो आंखों के ऊपर वो चश्मा लगा के ऐसा लगता है कि पूरा रियलिटी में पूरी चीज़ है, थ्री डी रियलिटी, इधर उधर देखोगे तो आपको पूरी चीज़ बिल्कुल एग्जैक्ट रियल दिखेगी, राइट। तो आपने इस प्रकार की चीज़ का उपयोग शायद किया होगा या देखा होगा कि इस प्रकार की चीज़ें हम लोग को देखने को मिलती हैं। अब गाइस बताया जा रहा है कि बॉन्ड यील्ड में गिरावट आई है, तो कुछ इकोनॉमिक्स के टर्म्स को हम लोग कवर करने जा रहे हैं जो कि आपसे पूछे जा सकते हैं। सबसे पहला टर्म है ये बॉन्ड यील्ड होती क्या है। तो बॉन्ड यील्ड का आसान भाषा में मतलब होता है कि इन्वेस्टर्स जो बॉन्ड खरीद कर इन्वेस्टमेंट करते हैं उसमें जो उन्हें रिटर्न मिलता है उसे बॉन्ड यील्ड कहते हैं। तो ये टर्म याद रखना, सिविल सर्विसेज के अंदर इस प्रकार के टर्म्स पूछ लिए जाते हैं कि ये फलाना टर्म जो है वो क्या है। और ये एक मैथमेटिकल फॉर्मूला होता है, इन यील्ड को कैलकुलेट करने का फॉर्मूला ये है कि पूरे साल भर का कूपन रेट क्या है उसको आप डिवाइड कर दें, यानी कि एनुअल कूपन रेट को आप डिवाइड कर दें जो मार्केट प्राइस जो चल रहा है, यानी कि करंट मार्केट प्राइस जो चल रहा है बॉन्ड का, उससे।
तब जो रिजल्ट निकल के आता है वो बॉन्ड यील्ड का हम लोग को देखने को मिलता है। तो ये वाला फॉर्मूला भी थोड़ा सा ध्यान में रखिएगा। बॉन्ड्स क्या होता है ना जाने कितनी बार बॉन्ड्स के बारे में मैं आपको पढ़ा चुका हूं, फिर से चलो एक बार एक्सप्लेन कर देता हूं बॉन्ड होता क्या है। तो एक कंपनी है, ठीक है, एक कंपनी है, इसको पैसे चाहिए काम शुरू करने के लिए, इस, इसके पास क्या ऑप्शन है, बैंक से ये लोन ले सकती है, है ना। दूसरा, शेयर्स वगैरह अपने जारी कर सकती है, उससे फंडिंग जो है वो इकट्ठा कर सकती है। तीसरा, बॉन्ड जारी कर सकती है, ठीक है। और भी ऐसे ऑप्शंस होते हैं, बट तीस, तीन ऑप्शंस आप आसान भाषा में समझने के लिए कि कैपिटल को रेस करने के लिए एक बॉन्ड एक इंस्ट्रूमेंट होता है कंपनी के पास। अब ये बॉन्ड में होता क्या है, तो बॉन्ड सिंपल सा एक ऐसा इंस्ट्रूमेंट होता है, डेट इंस्ट्रूमेंट जिसको हम लोग बोलते हैं, यानी कि एक प्रकार का कर्जा होता है, ठीक है। ये कंपनी है, कंपनी बॉन्ड जारी कर रही है किसको, लोगों को, पब्लिक को बॉन्ड जारी कर रही है। इस बॉन्ड के ऊपर एक फेस वैल्यू होती है, मतलब कि एक अमाउंट लिखा रहता है। जैसे फॉर एग्जांपल एक लाख रुपए इस बॉन्ड के ऊपर जो है वो लिखा हुआ है, ठीक है, एक लाख रुपए इस बॉन्ड के ऊपर लिखा हुआ है। इसमें एक डेट भी लिखी रहती है, अब वो मैच्योरिटी डेट होती है, जैसे कि अभी चल रहा है 2021, इसमें लिखा होगा 2031 को जो है ये बॉन्ड मैच्योर होगा, ठीक है, यानी कि जो भी व्यक्ति है 2021 में आएंगे तो उन्हें ये फेस वैल्यू यानी कि एक लाख रुपए मिल जाएंगे। इसके साथ जुड़ी दो चीजें होती हैं, एक तो ऐसा होता है कुछ बॉन्ड ऐसे होते हैं जैसे कि एक लाख का बॉन्ड है, अभी आज की रेट में अस्सी हजार में मिल रहा है और दस साल के बाद जो है ये मैच्योर होगा तो मतलब एक लाख रुपए मिल जाएंगे, यानी कि एक लाख रुपए उसके ऊपर लिखा हुआ है, बट सामने वाले व्यक्ति को आज की रेट में अस्सी हजार में ये बॉन्ड मिल गया। बट मतलब जो मेनली जो बॉन्ड मार्केट में चलते हैं वो कूपन रेट वाले होते हैं, जैसे कि बॉन्ड के नीचे कूपन्स बने होते हैं, एनुअल कूपन्स होते हैं, ऐसे दस कूपन होंगे इस बॉन्ड के अंदर दस साल के हिसाब से, दो हज़ार बीस से दो हज़ार इकतीस तक में। अब इसमें मेंशन रहता है कि कितना रेट ऑफ इंटरेस्ट जो है वो मिलेगा, रिटर्न में मिलेगा, यानी कि एक लाख रुपए के ऊपर हर साल जो है वो कितना इंटरेस्ट जिसने बॉन्ड खरीद के रखा होगा उसको देगी ये कंपनी। जैसे फॉर एग्जाम्पल आपको पता है गाइस कि अब आप बोलोगे कि सर कंपनी को अगर पैसा चाहिए था तो कंपनी ये झमेला क्यों कर रही है, बैंक के पास डायरेक्टली लोन क्यों नहीं ले रही है। तो देखो गाइस, बॉन्ड जब कंपनी जारी करती है तो उसको इंटरेस्ट जो देना पड़ता है सात आठ नौ परसेंट इंटरेस्ट देना पड़ता है। बट बैंक से अगर कंपनी लोन लेगी तो कंपनी को बैंक को करीब बारह तेरह परसेंट इंटरेस्ट देना होगा। तो कहीं ना कहीं बॉन्ड जारी करके कंपनी को तो फायदा ही हो रहा है ना एक प्रकार से, राइट, ये वाली चीज होती है। और इसमें अब, अब आप बोलोगे कि सर लोग बॉन्ड खरीदते क्यों हैं, तो अगर लोगों के पास पैसा है, लोग अगर सेविंग अकाउंट में अपने रख दें, यानी कि सिक्योर करके रखना चाहिए, क्योंकि ये वाला भी अमाउंट जो होता है वो सिक्योर होता है बॉन्ड वाला, राइट, क्योंकि वो कहीं जाता नहीं। बट हाँ कुछ कुछ केसेस में हो जाता है, यानी कि कुछ लॉस लमसम हो जाता है लोगों का कुछ कुछ केसेस में, अगर कंपनी जो है वो दिवाली अपने आप को घोषित कर दे तो। बट फिर भी कंपनी के ऊपर ऑब्लिगेशन होते हैं कि जो जिन्होंने कंपनी से लोन ले रखा है उनको चुकाना जरूरी है, राइट। तो देखो, तो लोग जो है वो अपने सेविंग अकाउंट में पैसा इसलिए नहीं रखते क्योंकि सेविंग अकाउंट में जो उनको रिटर्न जो मिलेगा वो मुश्किल से तीन परसेंट, साढ़े तीन परसेंट, ढाई परसेंट, चार, चार परसेंट तक मैक्सिमम मिल सकता है, उससे ज्यादा नहीं मिलेगा। बट बॉन्ड में अच्छा खासा सात आठ परसेंट तक उनको रिटर्न मिल सकता है, राइट। तो वाली चीज होती है। तो लोग सोचते हैं कि काय को अपना पैसा जो है वो फालतू में सेविंग अकाउंट में पार्क करें, उससे अच्छा कहीं पे इन्वेस्टमेंट कर दें। तो ये एक प्रकार का लोगों के लिए भी इन्वेस्टमेंट ही होता है, राइट, जिस, जिसमें उनको रिटर्न मिलता है। तो ये वाली चीज समझ में आई आपको, बॉन्ड क्या होता है? तो बॉन्ड आसान भाषा में अगर इसकी डेफिनेशन आती है तो इंस्ट्रूमेंट होता है मनी को बोरो करने के लिए। जैसे मैंने आपको बताया ना, कंपनी जो है वो पैसे बोरो करती है मार्केट से, तो वो होता है। और बॉन्ड जो होता है उसे इशू किया जाता है कंट्री की सरकार के द्वारा भी, तो सरकारी बॉन्ड्स भी होते हैं। और एक चीज ध्यान में रखना, सरकारी बॉन्ड जो होते हैं उन्हें सॉवरेन बॉन्ड हम लोग कहते हैं। और कंपनी भी फंड को रेस करने के लिए बॉन्ड इशू करती है, राइट। वही चीज मैंने भी आपको थोड़ी देर पहले समझाई थी। इसमें कूपन रेट होता है, जैसे मैंने आपको बताया ना बॉन्ड के साथ कूपन आते हैं। तो देखो ये रेट ऑफ इंटरेस्ट होता है जो कि बॉन्ड इशूअर को पे किया जाता है, राइट। बॉन्ड की फेस वैल्यू के हिसाब से उसको इंटरेस्ट मिलता है। अब क्या क्या इफेक्ट्स होते हैं बॉन्ड यील्ड के, यानी कि बॉन्ड पर जो रिटर्न मिलेगा उसके क्या मूवमेंट होते हैं, जनरल मूवमेंट हम लोग को उसके क्या इफेक्ट देखने को मिलता है। मतलब कि इंटरेस्ट रेट अगर बढ़ रहा है या घट रहा है, प्रॉफिट हो रहा है या लॉस हो रहा है। देखो लॉस तो इसमें ऐसा होता नहीं है, लॉस का मतलब यही है कि इंटरेस्ट ज्यादा मिल रहा था, अब इंटरेस्ट कम मिल रहा है, तो वो वाली चीज होती है लॉस में, ठीक है। बाकी ये एक डेट इंस्ट्रूमेंट होता है, कंपनी को चुकाना होता है, राइट, जिसने भी ये लिया होता है, बट उसका जो इंटरेस्ट होता है वो अप डाउन होता रहता है। अप होगा, इंटरेस्ट ज्यादा मिलेगा तो सामने वाले व्यक्ति का फायदा ज्यादा हो रहा है, प्रॉफिट हो रहा है, गेन कर रहा है वो। इंटरेस्ट कम मिलेगा तो कम गेन कर रहा है, इसको एज सच लॉस तो हम नहीं बोलेंगे, बट गेन ज्यादा नहीं हो रहा उसको हम कह सकते हैं, राइट। तो इसलिए इसको लॉस यहां पर लिखा रहता है, बट एज सच कोई लॉस होता नहीं है, राइट। बट वो इंटरेस्ट जैसे कि पहले ज्यादा मिल रहा था अब कम मिल रहा है, तो अब कम मिल रहा है तो उसको इन्वेस्टर लॉस की तरह ही मानेंगे कि अरे यार पहले अच्छा फायदा हो रहा था अब नहीं हो पा रहा है, राइट। तो वो वाली बात है। तो मूवमेंट जो होता है यील्ड का वो डिपेंड करता है इंटरेस्ट रेट्स के ट्रेंड के ऊपर कि क्या ट्रेंड चल रहा है, राइट। तो इसमें अगर फायदा अगर हो रहा है इन्वेस्टर का या लॉस हो रहा है इन्वेस्टर का, तो वो इंटरेस्ट रेट के आधार पर हम लोग को देखने को मिलता है, जो मैंने अभी आपको समझाया। इसके अलावा एक फैक्ट आप जानो कि जब भी, भी बाजार में, मार्केट में बॉन्ड यील्ड की बढ़ोतरी होती है, राइज होती है जब बॉन्ड यील्ड की, तब उस समय हमें देखने को मिलता है बॉन्ड की कीमतों में कमी आ जाती है, बॉन्ड की कीमतें जो है वो ड्रॉप हो जाती हैं। और बॉन्ड यील्ड में गिरावट से, राइट, यानी कि इसमें ड्रॉप आने से जो इन्वेस्टर होते हैं उनको फायदा मिलता है, क्योंकि बॉन्ड की कीमत बढ़ने से कैपिटल गेन ये जनरेट करते हैं। क्योंकि बॉन्ड की जब कीमत बढ़ती है तो ये क्या करते हैं, उस बॉन्ड को जो है वो दूसरों को सेल करते हैं, राइट। तो ये वाली चीज हम लोग को देखने को मिलती है। तो रीजन क्या है बॉन्ड यील्ड में, यील्ड में कमी आने का? तो देखो अभी कोविड नाइनटीन के कारण इकोनॉमिक अनसर्टेनिटी हम लोग को देखने को मिल रही है, उसके कारण बॉन्ड यील्ड जो है वो डिक्रीज हुई है। अप्रैल 2021 में आरबीआई ने जी सेप गवर्नमेंट सिक्योरिटी एक्विजिशन प्रोग्राम जो है वो लॉन्च किया था, जिसके कारण से हमें देखने को मिला था कि जी सेक की गवर्नमेंट की सिक्योरिटीज की जो यील्ड है यानी कि रिटर्न जो है उसमें डिक्रीज आ गया था, राइट। और उस समय हम लोग ने देखा कि कंटिन्यू उसके बाद डिक्रीज जो है वो देखने को मिल रहा था, मतलब रिटर्न में उसमें, राइट। इस पर इंपैक्ट हम लोग को क्या देखने को मिला, तो इससे इक्विटी मार्केट जो है वो अच्छा हो गया, बेहतर हो गया, क्योंकि लोग जो है फिर बॉन्ड की जगह फिर कंपनीज के शेयर खरीदना उन्होंने शुरू कर दिया। तो जब भी डिक्लाइन हुआ इस प्रकार की यील्ड में तो उसने इक्विटी मार्केट को अच्छा कर दिया, क्योंकि मनी जो था वो डेट इन्वेस्टमेंट से इक्विटी इन्वेस्टमेंट में फ्लो कर गया। मैंने आपको बताया कि लोग फिर बॉन्ड वगैरह नहीं परचेस कर रहे थे, कंपनी के शेयर्स वगैरह परचेस करने लगे।
इक्विटी मार्केट क्या होता है? ये एक ऐसा मार्केट होता है जहां पर कंपनी के शेयर जो है वो इशू किए जाते हैं और ट्रेड किए जाते हैं, इधर मतलब जो एक्सचेंजेस होते हैं उसके थ्रू, इलेक्ट्रॉनिक एक्सचेंजेस के थ्रू, या ओवर द काउंटर मार्केट होता है वहां पर हम लोग को देखने को मिलते हैं। इसे हम लोग स्टॉक मार्केट भी कहते हैं, राइट, जिसके बारे में मैंने भी आपको कुछ समय पहले एक टॉपिक में भी पढ़ाया था, राइट। इसका मतलब यह है कि बॉन्ड यील्ड जब भी, भी गिरेंगे तब इक्विटी मार्केट जो है वो ऊपर जाएगा, क्योंकि लोग जो है वो इन्वेस्टमेंट अपना इक्विटी में करना शुरू कर देते हैं। तो ये वाला पॉइंट आप लोग को थोड़ा सा पता होना चाहिए। और जब भी, भी बॉन्ड ऊपर जाएंगे तो इक्विटी मार्केट में हम लोग को गिरावट देखने को मिलेगी, टूटने लगेगा इक्विटी का मार्केट, क्योंकि लोग जो है वो बॉन्ड की तरफ शिफ्ट कर जाते हैं। और इसमें हम लोग को देखने को मिलता है कि पूंजी लागत में कमी आती है, रिड्यूस जो होती है कैपिटल की कॉस्ट हम लोग को देखने को मिलती है। तो जब भी बॉन्ड यील्ड ऊपर जाता है, यानी कि बॉन्ड यील्ड यानी कि रिटर्न जो है वो अच्छा आ रहा है, तब उस समय हम लोग को देखने को मिलता है कि कैपिटल जो है वो मूव ऊपर कर जाता है, यानी कि लोग ज्यादा इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं बॉन्ड के ऊपर। इसका मतलब है कि फ्यूचर में कैश फ्लो जो है वो डिसकंटिन्यू हो जाएगा हाई रेट पर, राइट, क्योंकि ऊपर हम लोग को देखने को मिल रहा है बॉन्ड जो है वो यील्ड जो है वो ऊपर जाती जा रही है। और देखो एक होती है प्रोसेस डिस्काउंटिंग की, जिसमें होता क्या है कि आज की वैल्यू के हिसाब से फ्यूचर में कितना पैसा लिया जाएगा या पेमेंट कितनी रिसीव की जाएगी उसकी वैल्यू निर्धारित की जाती है, यानी कि फ्यूचर में कितना मिलेगा, कितना रिटर्न मिलना है, उसकी वैल्यू आज ही डिसाइड जब करनी होती है तो उसको हम लोग डिस्काउंटिंग कहते हैं। तो ये इस प्रकार की प्रोसेस होती है। जैसे कि सामने वाला व्यक्ति जो है वो मतलब फ्यूचर में उसको क्या रिटर्न मिलना चाहिए उसकी चीज आज ही डिसाइड कर। जैसे मैंने आपको बताया था ना कि बॉन्ड के ऊपर एक फेस वैल्यू लिखी रहती है, राइट, तो फ्यूचर में उसको कितना मिलेगा तो वो चीज हम लोग को आज ही यानी कि डिसाइड करते हुए, डिटरमाइन करते हुए देखने को मिलती है। तो उस चीज को डिस्काउंटिंग भी कहते हैं। और ये, ये क्या करता है, ये स्टॉक के वैल्यूएशन को कंप्रेस कर देता है। ये एक कारण है जब भी, भी हम देखते हैं कि इंटरेस्ट रेट जब काटती है, इंटरेस्ट रेट में जब भी, भी कटौती होती है आरबीआई के द्वारा, यानी कि बॉन्ड के इंटरेस्ट रेट में जब भी, भी कटौती होती है तो वो समय स्टॉक्स के लिए काफी अच्छा होता है। क्योंकि अब देखो बॉन्ड के इंटरेस्ट रेट में जब भी, भी कटौती होगी तब क्या होगा, लोग किसके पास शिफ्ट कर जाएंगे, शेयर्स के पास शिफ्ट कर जाएंगे, शेयर वगैरह परचेज नहीं करेंगे। ये इस चीज को प्रैक्टिकली समझो। अगर मैं, मैं बॉन्ड लेने में इंटरेस्टेड हूं और मैंने देखा कि रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने बॉन्ड के रेट जो है वो काट दिए, रिड्यूस कर दिए, यानी कि जो मुझे आठ परसेंट मिल रहा था रिजर्व बैंक ने बोला कि अब से छह परसेंट मिलेगा, तो मैं फिर क्यों जाऊंगा इसकी तरफ, मैं तो बोलूंगा चलो छोड़ो यार इसको, इससे अच्छा है कि स्टॉक मार्केट में इन्वेस्ट करो। तो ये वाली चीज हो जाती है। अब ध्यान दीजिएगा, इसमें हम लोग को बैंक्रप्सी का भी, दिवालियापन का भी जोखिम देखने को मिलता है। तो देखो जब भी, भी हम लोग को देखने को मिलता है कि बॉन्ड यील्ड हाई हो रही है, बॉन्ड यील्ड हाई होना मतलब मैंने आपको बताया कि इन्वेस्टर जो है उनको रिटर्न मिल रहा है, रिटर्न जो है वो किसी अपने बॉन्ड उन्होंने परचेज किया उस पर उन्हें रिटर्न मिल रहा है, that is called bond yield. अब रिटर्न जब भी, भी ज्यादा मिलेगा, मतलब कि ज्यादा इंटरेस्ट जो है, इसका मतलब यह है कि कॉर्पोरेट को ज्यादा इंटरेस्ट जो है वो देना होगा अपने बॉन्ड पर। अब जब कॉर्पोरेट ज्यादा इंटरेस्ट देंगे तो ऑब्वियस ही बात है कि अब कॉर्पोरेट्स के दिवालियापन होने का जोखिम ज्यादा रहता है। कॉर्पोरेट जो है वो कल को अगर ये नहीं दे पाई तो वो तो बोल देगी कि यार मैं तो दिवालिया हो गया मेरा, राइट, मैं तो पे, पे आउट नहीं कर पाऊंगी। तो ये वाला एक रिस्क बहुत बड़ा रहता है, राइट। तो और इसके अलावा डेट सर्विस कॉस्ट जो हम लोग को देखने को मिलती है जब वो हाई होती है तो बैंक्रप्सी का रिस्क ज्यादा बढ़ जाता है, यानी कि जब कंपनी को ज्यादा पे आउट करना पड़ता है, इस प्रकार से ज्यादा पैसे इंटरेस्ट के तौर पर रिलीज करने पड़ते हैं अपने डेट पर, तो डिफॉल्ट का, बैंक्रप्सी का रिस्क ज्यादा होता है। तो ये चीज बनाता है कि जो अच्छी कंपनी होती है, वैल्यूएबल कंपनी होती है, तो उनके पास बॉन्ड ज्यादा अट्रैक्ट होते हैं। भले ही वो वैल्यू, वैल्यूएबल कंपनी अगर कम रेट ऑफ इंटरेस्ट में बॉन्ड अगर जारी कर रही है तो भी लोग फिर उसको उसमें पैसा लगाने में इंटरेस्टेड होते हैं, क्योंकि लोग जो है वो उस पर ट्रस्ट करते हैं कि यार ये भागेगी नहीं, ये कंपनी जो है वो अपने आप को दिवालिया घोषित नहीं करेगी, उन लोगों का नुकसान नहीं होगा। तो ये वाली चीज़ है। इस चीज़ पर आरबीआई का क्या स्टैंड, क्या रुख हम लोग को देखने को मिलता है। तो आरबीआई जो है वो एम कर रही है कि यील्ड्स को ये कम रखेगी, राइट, यानी कि यील्ड को कम रखेगी जिससे कि बोरोइंग कॉस्ट जो है वो रिड्यूस हो गवर्नमेंट के लिए और बेसिकली अपवर्ड मूवमेंट को प्रिवेंट किया जा सके लेंडिंग रेट्स के मार्केट के अंदर। मतलब कुल मिलाकर लोग बाग इतने ज्यादा इन्वेस्टमेंट ना कर लें, राइट, इंटरेस्ट रेट को हाई देखकर कि कल को जो है वो लोगों को चुका नहीं पाए, अ, मतलब हम लोग पेमेंट नहीं कर पाए और उसके कारण से इकोनॉमी की हालत खराब हो जाए, यानी कि सरकार भी तक डिफॉल्ट हो जाए। क्योंकि अभी हुआ यह है, ये टॉपिक न्यूज में इसलिए वो भी मैं आपको समझा देता हूँ कि हमें देखने को मिला है कि रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने अभी सरकारी डिसाइड किया है कि वो सरकारी बॉन्ड जो है टेन ईयर्स का गवर्नमेंट गवर्नमेंट बॉन्ड जो है वो परचेज करेगी, right, government security government bond जो है वो टेन ईयर्स की जो है वो परचेज करेगी। इसके कारण हमें देखने को मिलेगा कि छह परसेंट से भी नीचे इसके इंटरेस्ट रेट जो होंगे वो डाउन हो जाएंगे, यानी सिक्स परसेंट से नीचे, अ, जो है वो इसके इंटरेस्ट रेट चले जाएंगे, जिससे कि इंटरेस्ट रेट कम होगा तो लोग बाग जो है वो फिर इंटरेस्टेड नहीं होंगे इसको परचेज करने में, और जब लोग बाग इसको परचेज करने में इंटरेस्टेड नहीं होंगे तब हमें देखने को मिलेगा कि एक तो रिस्क नहीं होगा कि यार लोग जो है वो इसको परचेज नहीं कर रहे हैं, तो वो रिस्क नहीं होगा कि यार कल को अगर इशू होता है, यानी कल को कोई भी ऐसा स्थिति बनती है जब भी मैच्योरिटी डेट आती है और उस समय अगर ये बॉन्ड जो है वो मैच्योर नहीं कर पाए टाइम पर, तो ऑब्वियस ही बात है कि उसमें इकोनॉमी की बहुत बुरी हालत खराब हो जाएगी और लोगों का विश्वास भी गवर्नमेंट सिक्योरिटीज के ऊपर से हट जाएगा। तो ये वाली चीज भी है। और जब भी, भी बॉन्ड यील्ड में राइज होता है तब वो इंटरेस्ट रेट के ऊपर प्रेशर क्रिएट करता है, ये बात तो अभी भी आप समझ गए होंगे। और बैंकिंग सिस्टम के अंदर भी, जिसके कारण से हम लोग को देखने को मिलता है कि लेंडिंग रेट्स होते हैं, यानी कि अब देखो बैंक के ऊपर बोझ आ गया, ठीक है, बैंक के ऊपर बोझ आ गया तो बैंक क्या करेगी, बैंक को तो उस बोझ को रिलीज करना है, यानी कि जल्द से जल्द जो है वो उस बोझ को खत्म करना। जैसे इसको इस तरीके से और समझो जब आप क्लियरिटी आपको समझ में आएगी। जैसे कि बैंक है, बैंक के पास जो है वो आए हैं, यानी कि क्योंकि लोग बाग जो है वो, अ, इसको सरकारी बॉन्ड्स को कहां से परचेज करते हैं, बैंक से परचेज करते हैं, ठीक है। अब लोग ने परचेज किया बैंक से सरकारी बॉन्ड्स को, ठीक है। अब इस पर बॉन्ड पर मान लेता हूं मैं आठ परसेंट रेट ऑफ इंटरेस्ट है, ठीक है। अब इस आठ परसेंट को अगर देना है, चुकाना है लोगों को, तो कहीं ना कहीं से बारह परसेंट, पंद्रह परसेंट, चौदह परसेंट की कमाई होना बहुत ज्यादा जरूरी है। तो बैंक जो लोन देगी तो वो बारह चौदह, क्योंकि बीच की जो, बीच की जो कमाई होगी वो तो उसका होगा ना, यानी कि बैंक का प्रॉफिट भी तो बैंक को करना है ना, और दूसरी बात बैंक को अपने एम्प्लॉइज को भी देखभाल करनी है, उनका भी खर्चा निकालना है। तो कहीं ना कहीं वो रेट ऑफ इंटरेस्ट जो होगा लोन का, यानी कि जो भी लोग लोन लेने आएंगे बैंक के पास, तो उनको ज्यादा रेट ऑफ इंटरेस्ट देना पड़ेगा। और आज की रेट में ये चीज आरबीआई बिल्कुल नहीं चाह रही है, क्योंकि आज की डेट में मार्केट की स्थिति खराब है, और मार्केट की जो स्थिति खराब है, और अगर हम लोग लोन्स के रेट ऑफ इंटरेस्ट को अगर हाई कर देंगे तो जैसे कि मान के चलो आपकी एक रियल एस्टेट कंपनी है, ठीक है, वो बिल्डिंग्स वगैरह बनाती है, अब उस कंपनी के पास पैसा नहीं है, ठीक है, अब वो कंपनी क्या बैंक की तरफ देखेगी, बैंक बोलती है कि हम तो चौदह परसेंट रेट ऑफ इंटरेस्ट पर आपको लोन दे पाएंगे, तो वो कंपनी का जो मालिक है वो मना कर देगा, बोलेगा यार इतने महंगे रेट ऑफ इंटरेस्ट पे मैं अगर काम करूंगा तो फिर मुझे तो फायदा नहीं मिलेगा। और अगर ये रियल एस्टेट वाला व्यक्ति अगर काम नहीं करेगा, राइट, यानी कि कैपिटल उठा के, कैपिटल नहीं होगा तो वो काम नहीं कर पाएगा, और कैपिटल लेने की ये सोचेगा तो rate of rate of interest को देखकर फिर वो मना कर देगा, मन बदल लेगा, राइट। तो अगर ये अपना काम शुरू नहीं करेगा तो इसके कारण हजारों लोगों की जॉब्स जो है वो चली जाएंगी या हजारों लोगों को काम नहीं मिलेगा। कैसे? अब एक बिल्डिंग बनाने के पीछे बहुत सारे लोग इन्वॉल्व होते हैं, लेबर्स इन्वॉल्व होते हैं, तो कहीं ना कहीं पे क्या हो रहा है, इसका इंपैक्ट जो है लोन नहीं देने का इंपैक्ट या फिर रेट ऑफ इंटरेस्ट को बढ़ाने का इंपैक्ट जो है वो ओवरऑल पूरी सोसाइटी के ऊपर पड़ रहा है। ओवरऑल पूरा जो हम लोग फोकस कर रहे हैं कि आज की रेट में एम्प्लॉयमेंट को जनरेट करना है उसके ऊपर पड़ रहा है, जिससे कि और स्थिति जो है वो खराब हो जाएगी। बात समझे आप, कॉन्सेप्ट को समझे? तो ये है कॉन्सेप्ट। तो आरबीआई नहीं चाह रहा है कि मतलब बैंक के अंदर लेंडिंग रेट्स, लोन देने वाले रेट जो है वो हाई हो जाए, राइट। और आरबीआई चाह रहा है कि उसे इंटरेस्ट रेट को जो है वो कम रखना है, जिससे कि इन्वेस्टमेंट जो है वो हमारी कंट्री में शुरू हो जाए, लोग इन्वेस्टमेंट करना जो है वो शुरू कर लें, काम अपना शुरू कर दें। और गवर्नमेंट सिक्योरिटी एक्विजिशन प्रोग्राम क्या होता है, क्योंकि आपको बता दें इसी प्रोग्राम के थ्रू आरबीआई जो है वो गवर्नमेंट सिक्योरिटी जो है वो परचेज करती है। तो आरबीआई ने 2021-2022 में डिसाइड किया है कि आज की डेट में वो मार्केट के G SAP 1.0 secondary market G SAP 1.0 पर काम करेगी। ये बेसिकली आरबीआई के ओपन मार्केट ऑपरेशन का पार्ट है, जिसके थ्रू आरबीआई जो है वो गवर्नमेंट की सिक्योरिटीज परचेज करती है। इस प्रोग्राम के थ्रू आरबीआई जो है वो कमिट करती है कि वो स्पेसिफिक अमाउंट की सिक्योरिटी जो है गवर्नमेंट सिक्योरिटीज ये ओपन मार्केट से परचेज करेगी। देखो इस चीज का उद्देश्य क्या है, तो पूरा कॉन्सेप्ट मैंने आपको ऑलरेडी बता ही दिया है। तो काफी सारे हम लोग को जो दूसरे फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट्स देखने को मिलते हैं तो उनकी जो प्राइसिंग होती है, राइट, मूल्य उनका जो निर्धारित होता है, उसमें जो ये गवर्नमेंट सिक्योरिटी मार्केट जो होता है, सरकारी प्रतिभूति बाजार जो हम लोग को देखने को मिलता है, इसका एक बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल हम लोग को देखने को मिलता है। और इसी रोल को देखते हुए जो गवर्नमेंट सिक्योरिटी का जो मार्केट है उसमें अस्थिरता से बचाना है, मतलब कि इसको और आसान भाषा में मैं आपको डिकोड करूं और इस चीज को समझाने की कोशिश करूं तो देखो गवर्नमेंट सिक्योरिटीज के ऊपर दूसरे मार्केट भी जो होते हैं वो बेस्ड होते हैं, यानी कि जो मार्केट जो होता है प्राइवेट सेक्टर का मार्केट या पब्लिक सेक्टर का दूसरा जो एरियाज होते हैं, राइट, दूसरे जो अगर हम बात करें बॉन्ड की मार्केट की, स्टॉक के मार्केट की, तो वो भी गवर्नमेंट की सिक्योरिटीज के ऊपर आधारित होते हैं, उसी रेट के ऊपर जो है वो अपने मार्केट को अप डाउन वो करते हैं, राइट। जैसे कि मैंने आपको बताया अभी बैंक, बैंक के अंदर हमने बात करी, बैंक में अगर हम देखेंगे कि गवर्नमेंट की सिक्योरिटी अगर हाई होगी, राइट, ज्यादा होगी, तो बैंक को अपना क्या करना पड़ेगा, इस सिक्योरिटी को मैनेज करने के लिए जो भी लोग हैं उनको वापस पैसा देने के लिए, वापस प्रोवाइड कराने के लिए इन्हें अपना लेंडिंग रेट जो है वो बढ़ाना पड़ेगा, इंक्रीज करना पड़ेगा, जिससे कि लोन जो होंगे वो महंगे हो जाएंगे, क्योंकि मैनेज तो करना ही है पूरी चीजें, राइट, पूरी एक्टिविटी। तो ये एक समस्या उत्पन्न होकर आ जाएगी, राइट। तो इस समस्या से, इस समस्या से बचने के लिए और अस्थिरता से बचने के लिए ये मेन फोकस कर रही है आरबीआई इस चीज के ऊपर।
और ये सर्टेनिटी प्रोवाइड कराती है, राइट, बॉन्ड मार्केट पार्टिसिपेंट्स को कि आरबीआई कमिट करती है कि आरबीआई जो है वो सपोर्ट करेगी बॉन्ड मार्केट में फाइनेंशियल ईयर 2021-2022 में। तो ये वाली चीज हम लोग को देखने को मिलती है। ये हेल्प करेगी कि जो डिफरेंस है रेपो रेट का और 10 इयर्स गवर्नमेंट बॉन्ड यील्ड का, तो वो डिफरेंस जो है वो रिड्यूस हो जाए, राइट। और इसमें मदद मिलेगी कि जो कॉस्ट ऑफ बोरोइंग है उसको रिड्यूस करने में, जैसे मैंने भी आपको बताया, राइट, सेंटर और स्टेट्स के लिए। और रेपो रेट जो होता है वो आपको बताइए कि ये रेट ऐसा होता है जिसमें आरबीआई जो है वो कमर्शियल बैंक को पैसा लोन, लोन पे देती है, राइट। और ये स्टेबिलिटी लेकर आएगी, इवोल्यूशन लेकर आएगी यील्ड कर्व में, यानी कि हम लोग जो है वो इकोनॉमी को आगे उठाने की तरफ फोकस करें, काम करने के ऊपर फोकस करें, मार्केट में जो है वो ज्यादा से ज्यादा पैसा रहे। अब देखो यील्ड कर्व हम लोग को क्या देखने को मिलता है, ये एक ऐसी लाइन होती है जो कि बताती है कि बॉन्ड्स जो है वो काफी सारे बॉन्ड्स हैं जो कि मतलब मान के चलो उनकी क्रेडिट क्वालिटी अच्छी है, मतलब कि इक्वल क्रेडिट क्वालिटी वाले हैं, यानी कि सभी बॉन्ड्स जो है वो अलग-अलग जो हम लोग को बॉन्ड्स देखने को मिलते हैं तो वो एक तरीके के हम लोग को नजर आते हैं, मतलब कि, अ, लोग बाग जो है वो ट्रस्ट करते हैं कि उन बॉन्ड्स को परचेज करने के ऊपर या उस कंपनी के ऊपर ट्रस्ट करते हैं कि उस कंपनी का वो बॉन्ड खरीद लेंगे। बट उनकी जो मैच्योरिटी डेट जो होती है वो अलग-अलग हम लोग को देखने को मिलती है। कोई एक साल में मैच्योर हो रही है, कोई दो साल में हो रही है, कोई तीन साल में हो रही है, कोई चार साल में हो रही है। तो इस टाइप की जो चीज हम लोग को देखने को मिलती है तो वो उसे हम लोग यील्ड कर्व जो है वो कहते हैं, ठीक है। और स्लोप जो होती है यील्ड कर्व की वो आइडिया देती है कि फ्यूचर में इंटरेस्ट रेट में चेंजेस कैसे होंगे और आने वाले समय में इकोनॉमिक एक्टिविटी किस प्रकार की होगी। तो इसके बारे में आप लोग को एक आइडिया होना चाहिए, एक जानकारी होनी चाहिए, ठीक है। और ये आपका लास्ट टॉपिक था आज का, और मैंने आपको जितने भी टॉपिक्स पढ़ाए अगर अच्छे से क्लियर हुए हैं तो लाइक का बटन जरूर हिट कीजिएगा, नए आए हैं चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिएगा लेक्चर को। यूपीएससी की आप तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए टेस्ट सीरीज अवेलेबल है, सी सेट का आपके लिए कोर्स अवेलेबल है, आपको, आपको सी सेट की तैयारी करनी है अच्छे से तो एंशिएंट, मेडिवल और मॉडर्न इंडियन हिस्ट्री पूरी तरह से आपकी तैयार करवाई जा रही है, उसके लिए History कोर्स है आपके लिए। और बाकी अगर आपका ऑप्शनल सोशियोलॉजी है तो ये आपके लिए बेस्ट कोर्स है जिसको आप ज्वाइन कर सकते हैं। current affairs की पीडीएफ कोर्स को अगर आपको ज्वाइन करना है तो मात्र हंड्रेड रुपीज पर मंथ की फीस में आपको डेली लेक्चर जो आप देखते हैं उसकी पीडीएफ मिलती है, हैंड आउट नोट्स मिलते हैं, रिवीजन के लिए वीकली कंपाइलेशन मिलता है और मंथली मैगजीन मिलती है। इतना सब कुछ मात्र हंड्रेड रुपीज पर मंथ की फीस में एक ऑफर भी है जिसको आप ले सकते हैं। current affairs के क्वेश्चंस को, Monthly current affairs के क्वेश्चंस को अगर आपको चाहिए, क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करनी है तो वो फैसिलिटी भी अवेलेबल है। और अगर आपको कोर्सेज को ज्वाइन करना है, उनसे रिलेटेड और कुछ इन्फॉर्मेशन चाहिए तो nine seven one three अट्ठाईस अट्ठाईस अड़तीस इस नंबर को अपने सभी के मोबाइल पे सेव कर लीजिए। व्हाट्सएप के थ्रू, टेलीग्राम के थ्रू, मैसेज के थ्रू आप मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं। मेरा रिप्लाई आपके पास विद इन ट्वेंटी फोर आवर्स आ जाएगा। ये मेरा पर्सनल नंबर है, ठीक है। तो चलो अब मिलेंगे अपन नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए bye, take care, have a great day ahead, tata. Hello guys, welcome to current affairs for UPSC, PSC, IAS.
गाइज, अगर आप यूपीएससी सिविल सर्विसेज की तैयारी कर रहे हैं या किसी भी स्टेट सिविल सर्विसेज एग्जामिनेशन की तैयारी कर रहे हैं तो बिल्कुल सही जगह पर आप आए हैं। यहाँ पर सभी सोर्सेस से न्यूज को कवर किया जाता है, जैसे कि the Hindu, Indian Express, Times of India, Live Mint जैसे जो न्यूज़पेपर्स होते हैं उनकी न्यूज को कवर किया जाता है। पीआईबी की रिपोर्ट्स को डिस्कस करते हैं, राज्यसभा टेलीविजन में जो भी इंपॉर्टेंट डिबेट्स डिस्कशन आती हैं उनको लेक्चर के दौरान कवर किया जाता है। Even EPW, down to earth योजना जैसी जो मैगजीन्स होती हैं उनके आर्टिकल्स को भी कवर करते हैं। तो आप डेली रेगुलर अगर क्लासेस को अटेंड करेंगे, रिलीजियसली क्लासेस को फॉलो करेंगे तो आपको 100% गारंटी सक्सेस मिलेगी और आपका 100% गारंटी सिलेक्शन होगा। और 100% गारंटी सिलेक्शन का बाकायदा प्रूफ दिया जाता है, नीचे डिस्क्रिप्शन पर आपको प्रूफ्स मिल जाएंगे। आप चेक कर सकते हैं कि previous year civil services examination में हमने जो टॉपिक्स कवर कराए थे उन्हीं से रिलेटेड क्वेश्चंस बने हैं। तो फटाफट चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो। इवन हम लोग काफी सारे हाई क्वालिटी जनरल स्टडीज के कोर्सेज भी ऑफर करते हैं, तो आने वाली स्लाइड्स में आपको कोर्सेज की डिटेल्स भी मिल जाएगी और हमारे दूसरे चैनल्स की इंफॉर्मेशन भी आपको प्रोवाइड करा, करा दी जाएगी आने वाले स्लाइड्स में। और गाइज नीचे डिस्क्रिप्शन पर टेलीग्राम के चैनल की लिंक भी आपको मिल जाएगी, आप उस चैनल को भी ज्वाइन कर सकते हैं। प्लस डिस्कशन ग्रुप भी है जहां पर काफी सारे सिविल सर्विसेज के एस्पिरेंट्स मौजूद हैं जो कि डेली बेसिस पर, अ, अपने जो भी डाउट्स वगैरह जो होते हैं उनको डिस्कस करते हैं, तो आप उसको ज्वाइन कर सकते हैं। तो फुल फोकस के साथ स्टार्ट करते हैं current affairs की क्लास को। बट बिफोर that ये कुछ कोर्सेज की डिटेल्स और हमारे चैनल्स की डिटेल्स हैं। आने वाले कल के ऑफिसर्स को मेरा नमस्कार। तो चलिए नाम के आगे आईएएस लगाने की तैयारी शुरू करते हैं। स्टार्ट करेंगे पेपर वन के टॉपिक से। बात करेंगे गाइस बद्रीनाथ धाम के बारे में। बद्रीनाथ के बारे में आपने ऑलरेडी सुना ही हुआ है, तो इसके बारे में हम लोग चर्चा करने वाले हैं। बताया जा रहा है कि तेल क्षेत्र के पांच सार्वजनिक उपक्रमों, पीएसयू जिसको हम लोग बोलते हैं, पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग जिसको हम लोग बोलते हैं, तो पांच पीएसयू हैं ऑयल क्षेत्र की। उन्होंने उत्तराखंड के बद्रीनाथ धाम को स्मार्ट आध्यात्मिक शहर, स्पिरिचुअल स्मार्ट सिटी के रूप में विकसित करने के लिए 100 करोड़ रुपए का वादा किया है। पांच ऑयल कंपनी जो है, पीएसयू जो है, उन्होंने कहा है कि वो 100 करोड़ रुपीस देंगी बद्रीनाथ धाम जो उत्तराखंड में है। क्वेश्चन आएगा बद्रीनाथ धाम कहां पर है, उत्तराखंड में, ध्यान में रखिएगा। तो इसको as a spiritual smart city बनाने में 100 करोड़ रुपए का योगदान किया जाएगा पांच ऑयल कंपनीज के द्वारा। तो ये पॉइंट है current affairs का, ध्यान में रखना।
अब यहां पर किस प्रकार की डेवलपमेंटल एक्टिविटीज होने वाली हैं, तो बताया जा रहा है कि जो रिवर एम्बैंकमेंट जिसको हम लोग कहते हैं तो उस पर काम किया जाएगा, जो तटबंध जो हम लोग को नदी के देखने को मिलता है उस पर काम किया जाएगा। यहां पर सभी टेरेन के वेहिकुलर पाथ जो है वो हम लोग को देखने को मिलेंगे, यानी कि गाड़ी वगैरह वहां से हर प्रकार की निकल सके, हर एरिया पर गाड़ी वगैरह का मूवमेंट हो सके, तो उस पर ये काम करेंगे। ब्रिजेस वगैरह बनाएंगे, जो ऑलरेडी ब्रिजेस जो हैं उसको और अच्छा करेंगे, ब्यूटीफाई करेंगे, राइट। गुरुकुल फैसिलिटीज को स्टैब्लिश करेंगे अकोमोडेशन के साथ, जहां पर लोग आराम से रह सकें, सब फैसिलिटी उनको मिल सके। और खर्चा जो होगा वो कंपनीज के द्वारा उठाया जाएगा उनके सीएसआर फंड से, कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी फंड से। तो आइए मैं आपको ये भी समझाता हूं कि कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी होती क्या है, सीएसआर होता क्या है। ये वाली चीज भी समझ लोगे लगे हाथ तो पूरी चीज क्लैरिटी अच्छे से हो जाएगी, क्योंकि ये चीज भी इंपॉर्टेंट है, ये भी पूछा जा सकता है। अब मेरी एक कंपनी है, ठीक है, या इंडस्ट्री है, ठीक है, मेरी एक फैक्ट्री है। अब मेरी फैक्ट्री पे जो काम होता है उससे निकलता है धुआं, ठीक है, ऑब्वियसली तो फैक्ट्री में जो भी काम हो रहा है, इंडस्ट्री में जो भी काम हो रहा है उससे निकलता है धुआं, तो उसमें क्या हो रहा है, एनवायरमेंट पॉल्यूट हो रहा है, आसपास के पेड़ जो है वो पॉल्यूशन मिल रहा है आसपास आसपास के पेड़ों को, राइट। यहाँ पर जो लोग रह रहे हैं, राइट, लोगों के जो मकान है, यहाँ पर प्लेग्राउंड है, तो ये सब कुछ दूषित हो रहा है, राइट, इस पर्टिकुलर फैक्ट्री के होने के कारण। अब मेरी फैक्ट्री है, मैं पूरे टैक्सेस सरकार को दे रहा हूँ, हर चीज लीगली कर रहा हूँ, राइट, बट मेरा एक कर्तव्य भी होना चाहिए कि मैं जो नुकसान इस पूरे एनवायरमेंट को, सोसाइटी को पहुंचा रहा हूं, उसको मैं रीपे कर सकूं। क्योंकि देखो सरकार का कहना यह है कि जो भी कंपनी जो होती है, राइट, वो अगर इस प्रकार की कुछ, मतलब यानी कि बड़े टर्नओवर वाली कंपनी, यानी कि जिनका 500 करोड़ का, 1000 करोड़ का टर्नओवर जिन कंपनीज का होता है, तो ये कंपनी क्या करती है, वो अपनी कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी के थ्रू सोसाइटी में जो भी, यानी कि उनकी वजह से जो भी सोसाइटी को प्रॉब्लम आई है, तो उस प्रॉब्लम को जो है वो कंपनसेट कर सकती है वो वेरियस, यानी कि फंडिंग करके वेरियस चीजों के लिए, राइट। या फिर कई बार आपने देखा होगा कि कुछ ऐसी जगहों पर कुछ पार्क्स वगैरह होते हैं जिसपे किसी कंपनी का नाम लिखा रहता है, या आप देखेंगे पार्क के पास जो बेंचेस वगैरह लगी होती हैं उसमें कुछ कंपनीज का, एंटरप्राइजेस का नाम लिखा होता है। क्यों? क्योंकि वो अपनी कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी के थ्रू जो है, यानी कि इस फंड का उपयोग करके सोसाइटी को रिटर्न कर रही है। तो कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी नाम से क्या समझ में आया, कंपनी की सोसाइटी को को लेकर रिस्पॉन्सिबिलिटी है, क्योंकि उन्होंने सोसाइटी मतलब जो भी काम किया उससे सोसाइटी को कहीं ना कहीं कुछ भी नुकसान हुआ है तो उसकी वो भरपाई कर रहे हैं इस प्रकार से, राइट, ऑल्टरनेटिव के तौर पर कंपनसेट कर रहे हैं। तो ये वाली चीजें ये इस तरीके से आपको समझना है <clears throat> कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी को, ठीक है। अब ज्योग्राफी की बात करें इसके बद्रीनाथ की, तो इस पर हम लोग बात करते हैं। तो ये बद्रीनाथ कहां पर है? गढ़वाल हिमालय में हम लोग को देखने को मिलता है, गढ़वाल हिमालय में, राइट। क्वेश्चन आ सकता है गढ़वाल हिमालय कहां पर है, तो उत्तराखंड ध्यान में रखिएगा।
और ये किस नदी की बैंक पर हम लोग को देखने को मिलता है, किस नदी के तट पर है? तो अलकनंदा नदी के तट पर हमें नजर आता है। आप मुझे नीचे कमेंट बॉक्स पर अभी के अभी लिखकर बताएंगे अलकनंदा नदी जो है वो किस नदी की ट्राइब्यूटरी है और उसकी ट्राइब्यूटरीज कौन सी कौन सी है, वो आप मुझे नीचे लिखकर बताएंगे कमेंट बॉक्स पर। अब देखिए ये जो शहर है बद्रीनाथ हम लोग को देखने को मिलता है किस पर्टिकुलर माउंटेन रेंज के बीच में है, तो नर और नारायण, तो नर और नारायण पर्वत जो है उसके बीच में स्थित ये हम लोग को बद्रीनाथ देखने को मिलता है। इसके ईस्ट में 9 किलोमीटर की तरफ आप जाएंगे तो नीलकंठ की चोटी है, नीलकंठ चोटी हम लोग को यहां पर नजर आती है, नीलकंठ की चोटी। क्वेश्चन ये भी आ सकता है नीलकंठ की चोटी कहां पर है, तो ये उत्तराखंड में हम लोग को देखने को मिलती है, जिसकी ऊंचाई जो है छह हजार पांच सौ छियानवे, six thousand five hundred ninety six metres की बताई गई है। बद्रीनाथ जो है ये, अ, 62 किलोमीटर्स नंदा देवी पीक के नॉर्थ वेस्ट पे हम लोग को देखने को मिलता है और ऋषिकेश से नॉर्थ में 301 किलोमीटर पर हम लोग को देखने को मिलता है। तो 301 किलोमीटर उत्तर में स्थित, अ, है ये ऋषिकेश से। तो ये वाली चीज यहां पर बताई जा रही है। तो ये भी चीज आपको थोड़ी सी पता होनी चाहिए, इस प्रकार की फैक्चुअल इंफॉर्मेशन थोड़ी सी पता होनी चाहिए, आ जाती है प्रीलिम्स वगैरह में। Mount Sinabung, very very important topic, नीचे कमेंट बॉक्स में लिखकर बताओ जरा माउंट सीनाबंग किस पर्टिकुलर जगह पर लोकेटेड है, बताओ जल्दी, क्योंकि ये वाला जो टॉपिक है current affairs में बहुत बार आ चुका है, रिपीटेड टॉपिक है, इससे रिलेटेड मैं बता रहा हूं आपको 90% से ज्यादा चांसेस है आपसे क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं माउंट सिनाबंग से रिलेटेड। तो इंडोनेशिया में लोकेटेड है माउंट सिनाबंग, याद रखिएगा। वॉल्केनो है ये, ज्वालामुखी पर्वत ये हम लोग को देखने को मिलता है जो कि 2010 से एक्टिव है और नियरली 400 सालों तक ये इनएक्टिव था। 400 सालों तक जो है वो इसमें किसी प्रकार का विस्फोट नहीं हुआ था, मतलब कि ज्वालामुखी फटा नहीं था। उसके बाद 2010 में फटा और लगातार अभी ये फट रहा है, क्योंकि अभी रिसेंटली दोबारा से जो है ये इसमें विस्फोट हुआ, फटा ये माउंट सीनाबंग, that's why ये टॉपिक हम लोग को न्यूज में देखने को मिला था। तो माउंट सीनाबंग के बारे में याद रखना, इंडोनेशिया में हम लोग को देखने को मिलता है और इंडोनेशिया में काफी सारे एक्टिव वॉल्केनोज हैं, राइट, क्योंकि इसकी जो लोकेशन है रिंग ऑफ फायर में या फिर सरकम पैसिफिक बेल्ट पर हम लोग को देखने को मिलती है। रिंग ऑफ फायर के बारे में भी मैं आप लोग को पढ़ा चुका हूं कि हमारा जो एक एरिया हम लोग को देखने को मिलता है पैसिफिक, अ, के क्षेत्र पर एक एरिया है जहां पर सबसे ज्यादा वॉल्केनिक एक्टिविटीज हम लोग को देखने को मिलती है, क्योंकि वहां पर सबसे ज्यादा फॉल्ट्स हैं, राइट, सबसे ज्यादा हम लोग को सेस्मिक एक्टिविटीज देखने को मिलती है, क्योंकि वहां पर वो जो पूरा एरिया है हाई सेस्मिक जोन का हम लोग को देखने को मिलता है, राइट। तो वो सरकम पैसिफिक बेल्ट जिसे हम लोग कहते हैं, जहां पर सबसे ज्यादा वॉल्केनोज हम लोग को देखने को मिलता है। अच्छा, ये तो धरती पर है एक रिंग ऑफ फायर, एक रिंग ऑफ फायर जो होती है वो आसमान पर भी होती है, यानी कि हमें देखने को मिलती है। वो कब देखने को मिलती है जरा मुझे नीचे कमेंट बॉक्स पर लिखकर बताओ। एक टर्म तो रिंग ऑफ फायर का वो है वॉल्केनो के लिए यूज किया जाता है, एक आसमान में यूज किया जाता है एक टर्म रिंग ऑफ फायर का, राइट, आसमान को देखकर, तो वो किसी पर्टिकुलर पीरियड पर ही यूज किया जाता है। तो बताओ जरा कब किया जाता है, किसको पता है, देखते हैं इसका आंसर। और होपफुली आप लोगों ने लिख दिया होगा सूर्य ग्रहण। जब सूर्य के ऊपर ग्रहण लगता है तब हम देखते हैं कि सूर्य के आगे आ जाता है चंद्रमा और हम लोग को एक प्रकार की रिंग जो है वो देखने को मिलती है, रिंग, राइट, एक रिंग जो है वो बन जाती है, ठीक है, जैसे होती है ना अंगूठी, तो उस टाइप का शेप जो है वो हम लोग को नजर आता है, तो उसको भी हम लोग रिंग ऑफ फायर कहते हैं, ठीक है। और पैसिफिक ओशियन के पास ये एरिया है जहां पर बहुत सारे वॉल्केनोज है और यहाँ पर फ्रीक्वेंट अर्थक्वेक होती रहती है, क्योंकि मैंने आपको बताया यहाँ पर सेस्मिक जोन है ये, राइट, यहाँ पर सबसे ज्यादा सेस्मिक एक्टिविटी हम लोग को नजर आती है। अब बात करेंगे गोपाल कृष्ण गोखले जी के बारे में, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक। तो इनका जन्म कब हुआ था? अगर आप स्टेट सिविल सर्विसेज की तैयारी कर रहे हो तो इस प्रकार का फैक्ट याद रखो कि 9 मई 1866 में इनका जन्म हुआ था गोपाल कृष्ण गोखले जी का। और अभी जो 9 मई बीता है उस समय हमारे ऑनरेबल प्राइम मिनिस्टर ने श्रद्धांजलि दी है गोपाल कृष्ण गोखले जी को, दैट्स वाई ये टॉपिक हम लोग को न्यूज में देखने को मिला था। अब UPSC की तैयारी कर रहे हो और इवन स्टेट सिविल सर्विसेज की, तो ये प्रीलिम्स और मेंस के लिए बहुत इंपॉर्टेंट अब टॉपिक है जिसके बारे में हम लोग बात करने जा रहे हैं कि भारत के स्वतंत्रता आंदोलन में क्या योगदान था गोपाल कृष्ण गोखले जी का। तो आपको ध्यान में रखना है कि इन्होंने डेक्कन एजुकेशन सोसाइटी के ये सचिव के रूप में कार्य किया था इन्होंने, राइट, उसके सेक्रेटरी के रूप में कार्य किया था। और उन्होंने आयरिश राष्ट्रवादी, आयरिश नेशनलिस्ट अल्फ्रेड वेब, इनको वर्ष अठारह सौ चौरानवे, 1894 में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष के रूप में कार्य करने के लिए तैयार करने हेतु आयरलैंड का दौरा किया था। तो इन्होंने आयरलैंड विजिट किया था क्योंकि ये चाह रहे थे कि आयरलैंड के एक नेशनलिस्ट है अल्फ्रेड वेब, तो ये जो है वो इंडियन नेशनल कांग्रेस के प्रेसिडेंट के तौर पर सर्व करें, तो इस चीज के लिए इन्होंने दौरा किया था आयरलैंड का 1894 में। अब गोखले जी ने ज्ञान प्रकाश नाम का एक दैनिक समाचार पत्र भी पब्लिश किया था। तो याद रखना ये चीज आ सकती है क्योंकि न्यूज़पेपर से रिलेटेड क्वेश्चन आते हैं कि ये फलाना न्यूज़पेपर जो है वो किस, कि, किसके द्वारा पब्लिश किया गया है। तो गोपाल कृष्ण गोखले जी ने डेली न्यूज़पेपर पब्लिश किया था जिसका नाम था ज्ञान प्रकाश। आपको ये चीज ध्यान में रखनी है, जिसके माध्यम से उन्होंने राजनीति और समाज, पॉलिटिक्स और सोसाइटी पर अपने सुधारवादी विचार, अपने रिफॉर्मिस्ट व्यू को प्रचारित किया था, इनको फैलाया था, स्प्रेड किया था। बाद में इनके लिए 1903 में भारत के गवर्नर जनरल की परिषद का सदस्य चुना गया था, तो इनको इलेक्ट किया गया था गवर्नर जनरल की काउंसिल के पद के लिए 1903 में। और 1904 के नए साल की सम्मान सूची, तो 1904 की न्यू ईयर की ऑनर्स लिस्ट जो थी उसमें भारतीय साम्राज्य के साथी यानी कि कंपेनियन ऑफ इंडियन एम्पायर, इसके रूप में इनको अपॉइंट किया गया था, चुना किया गया, चुना गया था। तो ये वाला भी एक फैक्ट है जिसके बारे में आपको आइडिया होना चाहिए। तो 1905 में दो चीज हुई थी। पहली चीज तो इनको आईएनसी, इंडियन नेशनल कांग्रेस के प्रेसिडेंट के तौर पर इलेक्ट किया गया था। दूसरी चीज, इन्होंने गठन किया था सर्वेंट्स ऑफ इंडिया सोसाइटी का, जिसके थ्रू लोगों को ये ट्रेन करते थे कि लोग जो भी काम कर रहे हैं लोगों के लिए, यानी कि दूसरे भी, यानी कि कॉमन गुड और लोगों के लिए जो भी लोग काम करते हैं तो वो निस्वार्थ के साथ जो है वो काम करें, राइट, यानी कि पूरे मन से काम करें, सेल्फलेस तरीके से कार्य करें। और इसके अलावा 1909 में मिंटो मॉर्ले सुधार, जो मिंटो मॉर्ले रिफॉर्म जो 1909 का डायरेक्टली क्वेश्चन आता है, मिंटो मॉर्ले रिफॉर्म जो है वो कब, कब का हमें कौन से ईयर का देखने को मिला है, तो 1909 आप ध्यान में रखिएगा। कभी-कभी इस प्रकार के क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर अरेंज करिए, ऐसे क्वेश्चन आते हैं कि कौन सा पहले हुआ था कौन सा बाद में हुआ था, तो इस प्रकार की चीजें आपको फैक्ट्स जो है वो आपको ध्यान में रखना है, राइट। तो मिंटो मॉर्ले या मॉर्ले मिंटो रिफॉर्म जो हम लोग को देखने को मिलता है 1909 का, राइट, तो इसको तैयार करने में इनका बहुत ही महत्वपूर्ण योगदान था, राइट, और जो बाद में कानून के रूप में लागू किए गए थे। और आपको बता दें गाइस कि बहुत बड़ी बात, महात्मा गांधी जी और मोहम्मद जिन्ना दोनों के मेंटर थे गोखले, राइट, दोनों के मेंटर थे महात्मा गांधी जी। इवन उन्होंने किताब भी लिखी थी गोखले नाम की, माय पॉलिटिकल गुरु की, उनके राजनीतिक गुरु, गुरु जो है वो है गोखले, राइट। तो ये देखो कितनी इंपॉर्टेंट फैक्ट है, राइट, ये भी क्वेश्चन आ सकता है, इसको थोड़ा सा ध्यान में रखिएगा। गोखले नामक किताब किसके द्वारा लिखी गई? महात्मा गांधी जी के द्वारा, क्योंकि महात्मा गांधी जी जो हैं वो इन्हें पॉलिटिकल गुरु मानते थे, मतलब कि मेंटर मानते थे। और इनका, इनकी एक कोर बिलीफ थी, कोर बिलीफ इनकी, राइट, कि सभी भारतीय जो हैं उनके लिए पॉलिटिकल लिबर्टी एक बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है, राजनीतिक स्वतंत्रता, सोशल रिफॉर्म और इकोनॉमिक प्रोग्रेस, यानी कि सभी भारतीयों को सोशल रिफॉर्म होना चाहिए सभी भारतीयों के लिए, यानी कि सोसाइटी में रिफॉर्म होना चाहिए, जैसे कि किसी को भी किसी भी प्रकार से जो है वो डिस्क्रिमिनेशन फेस ना करना पड़े, सभी को राजनीतिक स्वतंत्रता मिलनी चाहिए, पॉलिटिकल लिबर्टी मिलनी चाहिए, और हमारी कंट्री जो है वो सभी के लिए मतलब इस प्रकार से होना चाहिए कि सभी प्रोग्रेस करें इकोनॉमिकली भी, राइट। तो ये आज भी जो है वो रेलिवेंट हमारे समय पर भी हम लोग को इनकी बिलीव देखने को मिलती है, ठीक है। तो ये वाली बात यहाँ पर बताई गई और इसी के साथ इनका ये टॉपिक जो है वो फिनिश होता है। ध्यान रखिएगा इस चीज के बारे में, गोपाल कृष्ण गोखले जी के बारे में। अच्छा सॉरी, मुझे किसी स्टूडेंट ने आ, कल कमेंट किया था कि सर स्लाइड थोड़ा सा स्लो जो है वो मूव किया करो, उससे आंखों में थोड़ी सी परेशानी आती है जब भी आप स्लाइड फास्ट मूव करते हो, तो इस चीज़ पर मैं थोड़ा ध्यान रखूंगा, राइट। चलो आगे की बात करते हैं, महाराणा प्रताप जी की थोड़ी सी चर्चा करते हैं, बात करते हैं महाराणा प्रताप जी के बारे में। अब देखिए नाइन्थ मे, नाइन्थ मे को मेवाड़ के तेरहवें राजपूत शासक महाराणा प्रताप की जयंती मनाई जाती है। तो नाइन्थ मे को बर्थ एनिवर्सरी मनाई जाती है महाराणा प्रताप जी की, जो कि तेरहवें राज राजपूत किंग हम लोग को देखने को मिलता है। राजपूत, ये रा, राजपुर लिखा है, इसको राजपूत कर लेना, तेरहवें राजपूत राजा हम लोग को देखने को मिलते हैं मेरवाड़ के, ठीक है। तो ये वाली चीज आप लोग को थोड़ी सी पता होनी चाहिए। और महाराणा प्रताप जी का जन्म वर्ष 1540 में हुआ था, ये याद रखना, ये फैक्चुअल डेटा है जो कि ध्यान में रखना है आपको। और 56 वर्ष की उम्र में वर्ष 1597 में उनकी मृत्यु हो गई थी। तो ये वाला फैक्ट भी आपको पता होना चाहिए। 1540 टू 1597 के पीरियड में महाराणा प्रताप जी हम लोग को देखने को मिले थे। और सबसे बड़े पुत्र थे ये उदय सिंह द्वितीय के, उदय सिंह टू के, राइट, जिन्होंने उदयपुर सिटी की स्थापना करी थी, जो फाउंडर थे उदयपुर सिटी के। तो याद रखना उदयपुर सिटी के फाउंडर उदय सिंह सेकंड, राइट। तो ये चीज आप लोग को थोड़ी सी ध्यान में रखनी है। अब मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट UPSC और स्टेट सिविल सर्विसेज दोनों के लिए ही, बैटल ऑफ हल्दी घाटी, इससे रिलेटेड मेंस में भी क्वेश्चन आ चुका है हल्दी घाटी के युद्ध से रिलेटेड। तो महाराणा प्रताप जी को हल्दी घाटी के युद्ध में उनकी वीरता, उनकी ब्रेवरी के लिए जाना जाता है। ये युद्ध 1576 में महाराणा प्रताप और अकबर की सेनाओं के बीच लड़ा गया था। तो याद रखना बैटल ऑफ हल्दी घाटी किसके बीच में लड़ा गया था? महाराणा प्रताप और अकबर के बीच में लड़ा गया था, उनकी आर्मी के बीच में लड़ा गया था, राइट। और इस युद्ध में मुगल सेना का नेतृत्व आमेर के शासक राजा मान सिंह ने किया था। तो मुगल की तरफ से मान सिंह जी जो है वो आए थे, उन्होंने लड़ाई लड़ी थी मान सिंह जी ने। इस लड़ाई में महाराणा की सेनाएं 6 घंटे में पराजित हो गई, किंतु मुगल उन्हें पकड़ने में नाकाम रहे। महाराणा प्रताप ने अपनी सेना फिर से दोबारा से एकत्रित की और 6 वर्षों के बाद 1582 में मुगलों से युद्ध किया और विजय हासिल करी। तो स्टार्टिंग में जो पहली जो लड़ाई हुई थी 1576 में, उस लड़ाई में हार गए थे महाराणा प्रताप जी। उसके बाद हारने के बाद ये इतने, इतना कठोर इन्होंने परिश्रम किया, 6 सालों तक पूरी रणनीति बनाई। 6 सालों के बाद 1582 में दोबारा से युद्ध लड़ा और निपटा डाला। आप तैयारी कर रहे हो एग्जाम की, हो सकता है कि पिछले कुछ अटेम्प्ट्स में जिन्होंने भी, यानी कि जो बिगिनर नहीं होंगे, उन्होंने हो सकता है पिछले कुछ अटेम्प्ट्स में एग्जाम दिया, प्री तक क्वालिफाई नहीं किया। टेंशन मत लो, अपने आप को तपाओ, इतनी आग में तपाओ, इतनी मेहनत करो कि अगला अटेम्प्ट आपका आखिरी अटेम्प्ट हो। और मेरा कहना यही है कि तैयारी ऐसी होनी चाहिए कि वो तैयारी आपकी आखिरी हो, राइट। 2021 में आप अपीयर हो रहे हो तो वो आपका आखिरी अटेम्प्ट हो, 2022 में अपीयर हो रहे हो तो वो आपका आखिरी अटेम्प्ट हो। बट आखिरी अटेम्प्ट कब होगा? जब आप मेहनत करोगे, अपने आप को तपाओगे, इस एग्जाम के अकॉर्डिंग अपनी तैयारी करोगे, राइट। और मुझे पता है कि आप लोग करते हैं। इस बुरी तरह से हार के बाद अकबर ने मेवाड़ के खिलाफ अपने सैन्य अभियानों को रोक दिया। हारने के बाद इसने सोचा अकबर ने कि नहीं, राजा से लड़ना, महाराणा प्रताप जी से लड़ना जो है वो मुश्किल है, तो इसलिए रहने दो। तो अकबर तक को जो है वो इन्होंने जो है वो रोक दिया था कि अकबर ये सोचने लगा था कि यार ये लड़ाई करेंगे तो फिर और नुकसान होगा, तो इससे बेटर है कि अब लड़ाई रोक दी जाए। इनकी विरासत की बात करें, लेगेसी की इनकी बात करें, तो राणा प्रताप ने शक्तिशाली मुगल साम्राज्य को लगभग अकेले ही चुनौती दी थी, अकेले, सिंगल हैंडेड, राइट, चैलेंज किया था। और बात बिल्कुल वैसे ही है कि जैसे आज की रेट में हो सकता है कि आपके टेंथ में ट्वेल्थ में मार्क्स बुरे हों, फिर भी आप चैलेंज करो UPSC एग्जाम को कि कोई बात नहीं, मेरा पास जो भी है, बट आज की जो मेरी मेहनत है वो मेरा पास डिसाइड करेगी। तो आज जो आप करोगे तो वो आपका पास जो है वो डिसाइड करेगा।
उस समय था मुगल एम्पायर बहुत बड़ा था, राइट, बहुत पावरफुल था। इन्होंने अकेले सोच लिया कि मैं उसको निपटाऊंगा, मतलब निपटाऊंगा। फोकस्ड, एक चीज पे फोकस की इसको हराना है। आपका फोकस एक चीज पे होना चाहिए, यूपीएससी एग्जाम को निकालना है, नाम के आगे आईएएस लगाना है, बाय हुक या क्रुक चाहे कुछ हो जाए, राइट। आगे की बात करते हैं। इनमें किसी अन्य राजपूत शासक ने सहायता नहीं करी थी, यानी कि जब ये लड़ाई लड़ना चाह रहे थे तो सभी राजपूत के शासक तो जो थे, यानी कि आसपास के एरिया के, सबने मना कर दी, अरे नहीं मुगल के साथ नहीं लड़ पाएंगे। और राजपूत वीरता की शानदार गाथा और अपने सिद्धांतों के लिए आत्म बलिदान की भावना का उत्कृष्ट उदाहरण हम लोग को देखने को मिलता है। वीरता के लिए ये जाने जाते हैं, राइट। और जिस प्रकार से एक लड़ाई हारने के बाद दोबारा से इन्होंने कमबैक किया, राइट, दोबारा से जो है वो इन्होंने पूरे फोर्स के साथ पूरी यानी कि स्ट्रेटेजीज बनाई और वापस उतर गए अपने हथियार लेकर, और उन्होंने वो जीते। क्यों? क्योंकि इतने सालों तक वो सिर्फ पूरी स्ट्रेटेजीज बना रहे थे। आज की रेट में अगर आप हारे हो, प्रीलिम्स नहीं निकला, या मेन से ड्रॉप हुए या इंटरव्यू से ड्रॉप हुए, डोंट वरी, समय आ गया है कि दोबारा से पुश करना है। बट दोबारा से जब पुश करो तो जो गलतियां हुई हैं उसको आइडेंटिफाई करके रिजॉल्व करो कि आपकी गलती क्या है, राइट। तो उसको सोचो आराम से, आइडेंटिफाई करो, फिर आगे बढ़ो। बट अभी तो आपको सोचने की जरूरत नहीं। 2021 का आपका अटेम्प्ट है, जो भी अटेम्प्ट कर रहे हैं 2021 में, और 2022 में जो स्टूडेंट तैयारी कर रहे हैं, अपने आप को आज ही फोकस कर लो। और फोकस देखो धीरे धीरे करके अचीव कर लोगे, डोंट वरी, बट हो जाएगा। बट हमेशा अपने मन से, अपने आप से यही कहते रहना कि मुझे, यानी कि जो भी आपने गोल सेट किया है कि मुझे उसमें क्लियर करना है, इस गोल को मुझे आखिरी अटेम्प्ट बनाना है, इस गोल को आखिरी अटेम्प्ट बनाना है, राइट। चलो आगे की बात करते हैं। तो राणा प्रताप जी की छापेमार युद्ध पद्धति, इनकी एक स्पोरेडिक वॉरफेयर का मेथड हम लोग को देखने को मिलता है। इसको बाद में डेक्कन के सेनापति मलिक अंबर और शिवाजी महाराजा द्वारा आगे बढ़ाया गया था। तो इनकी एक वो थी, मेथड था इनका लड़ने का, राइट, छापेमार युद्ध पद्धति थी। तो क्वेश्चन ये भी आ सकता है कि स्पॉडियक स्पॉडिक वॉरफेयर या छापेमार छापेमार युद्ध पद्धति किसकी थी? तो राणा प्रताप जी की थी, जिसको बाद में जाकर डेक्कन के शिवाजी महाराज जी ने और मलिक अंबर जी ने जो है वो इसको उपयोग किया था, यानी कि इसको आगे बढ़ाया था, इसी पद्धति पे काम किया था। तो ये कुछ फैक्ट्स थे इनसे रिलेटेड जो जिसको जानने की बहुत ज्यादा आवश्यकता थी। गाइस काफी इंपॉर्टेंट टॉपिक है ये, ज्योग्राफी से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट चीजें आज हम लोग समझने वाले हैं। बहुत ध्यान से सुनिएगा इस टॉपिक को। ये टॉपिक न्यूज में हम लोग को क्यों देखने को मिला है उसके बारे में थोड़ी देर से मैं आपको बताऊंगा। और एक चीज क्लियर करना चाहता हूं, मेरे एक स्टूडेंट है और उन्होंने मेंशन किया था कि सर आप जब भी, भी बोलते हो कि थोड़ी देर बाद कराऊंगा उसी समय बता दिया करो। तो देखो मैं थोड़ी देर बाद इसलिए बोलता हूं कि अनटिल अनलेस आपके बेसिक्स क्लियर नहीं होंगे किसी टॉपिक से रिलेटेड, तब आपको करंट अफेयर समझ में नहीं आएगा। पहले बेसिक्स क्लियर रखना थोड़ा जरूरी होता है, इसलिए मैं कुछ इंपॉर्टेंट चीजें ऐसी होती हैं कि जो पहले बताने वाली होती है, कॉन्सेप्ट्स पहले बताने वाले होते हैं, वो मैं पहले क्लियर करता हूं, जिससे कि न्यूज को न्यूज आपको अच्छे से समझ में आ जाए, राइट। तो इसलिए मैं ऐसा करता हूं। बाकी मैं अगर आपको पहले वो न्यूज बता दूंगा वो ऊपर से चली जाएगी तो क्या मतलब, चीज वो पढ़ो ना जिससे बेसिक्स क्लियर हो आपके पहले, राइट, पहले कॉन्सेप्ट्स क्लियर हो। तो इसलिए मैं इस प्रकार से करता हूं कई बार।
तो देखो, हम लोग बात करेंगे थोड़ा सा गोंडवाना लैंड के बारे में, उस समय की बात करेंगे जिस समय ये पूरी जो धरती थी और आज की डेट में जो हम लोग कॉन्टिनेंट्स देखते हैं वो बिखरे हुए नहीं थे, वो एक ही जगह पर थे, एक सिंगल लैंडमास हुआ करता था। तो उसके बारे में हम बात करेंगे, थोड़ी सी कॉन्टिनेंटल ड्रिफ्ट थ्योरी के बारे में मैं आपको समझाऊंगा। फिर सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक मानसून का, इंडियन मानसून का, इसके बारे में हम लोग बात करेंगे। थोड़ा सा मतलब एक आइडिया दूंगा मैं आपको कि मानसून हमारा किस प्रकार से हमें देखने को मिलता है, ठीक है। थोड़ा सा आइडिया मैं आपको ये आ, मतलब एल नीनो सदर्न ऑसिलेशन का भी जो है वो देने वाला हूँ, ठीक है। तो ये सब चीजें अभी हम लोग कवर करेंगे। तो स्टार्ट करते हैं इस चीज से। पहले सबसे पहले तो मैं आपको ये गोंडवाना से इंडिया कैसे सेपरेट हुई उसका आइडिया देता हूँ। तो देखो, कॉन्टिनेंटल ड्रिफ्ट थ्योरी के बारे में पहले मैं आपको एक आइडिया देना चाहता हूँ। तो देखो, इस पूरी दुनिया में पहले एक समय था जिस समय पूरा का पूरा जो लैंड मास था, यानी कि जो जमीन जो थी पूरी की पूरी सिर्फ एक ही जगह पर थी। मतलब ये मान के चलो आज की रेट में हम लोग देखते हैं ओशियंस के बीच में अलग अलग हम लोग को कॉन्टिनेंट्स देखने को मिलते हैं, ऐसा कुछ नहीं था। आज की डेट में इस प्रकार की हम लोग को मॉडर्न वर्ल्ड की अगर हम लोग बात करें तो इस प्रकार की इमेज आती है, दिखाई देती है जब भी, भी हम लोग धरती की बात करते हैं या मैप को देखते हैं। पहले ऐसा था, अगर पहले के समय का अगर मैं मैप बनाऊं तो मान के चलो कि शीट में ये मैप बन गया, ये था मैप कि एक जगह पर सिर्फ लैंडमास था, जमीन जो थी लैंडमास की थी, बाकी पूरी जगह पर पानी हम लोग को देखने को मिलता था, ठीक है। कुछ इस प्रकार की पिक्चर हुआ करती थी। और जो ये यहाँ पर एक ओशियन था जिसको बोलते हैं हम लोग टेथिस ओशियन, क्या बोलते हैं? टेथिस ओशियन। तो एक जो वो थी पानी था, टेथिस ओशियन था। फिर क्या किया इस टेथिस ओशियन ने, ये जो पूरा एक लैंडमास था यानी कि पूरी एक भूमि थी, उसको दो पार्ट में काट दिया, डिवाइड कर दिया इस टेथिस ओशियन ने। तो क्वेश्चन अगर ये आ सकता है कि पेंजिया को, तो ये टर्म भी आप याद रखना, पेंजिया इसको हम लोग कहते हैं, राइट। एक सिंगल लैंडमास जो हुआ करता था पहले के समय पे, राइट। फिर उसके बाद टेथिस ओशियन ने क्या किया, इस लैंडमास को दो पार्ट में डिवाइड कर दिया। ऊपर वाले रीजन को हम लोग लॉरेशिया कहते हैं, क्या कहते हैं बोलो मेरे साथ, लॉरेशिया। नॉर्थ वाला एरिया जो है वो लॉरेशिया का कहलाता है, और साउथ वाला एरिया जो था वो गोंडवाना लैंड, इसको हमने नाम दिया गोंडवाना, ठीक है। नीचे वाला एरिया गोंडवाना का। तो पहले एक सिंगल लैंडमास था, फिर टेथिस ओशियन ने इसको अलग कर दिया, काट दिया, राइट। तो ये दो पार्ट में लैंडमास डिवाइड हो गया। फिर टेक्टोनिक एक्टिविटीज हुई, राइट, सेस्मिक एक्टिविटीज हम लोग को देखने को मिली, अर्थक्वेक वाली एक्टिविटीज। तो अर्थक्वेक जब आता है तब हमें क्या देखने को मिलता है कि फॉल्ट क्रिएट कर देता है, वो दरार क्रिएट कर देता है, तो ये दरार वगैरह आ गई, राइट, टेक्टोनिक प्लेट्स पर हम लोग को देखने को मिली। फिर आगे चल के ये मॉडर्न वर्ल्ड बन गया। तो कॉन्टिनेंटल ड्रिफ्ट समझ में आया आपको? तो ये इस प्रकार की चीज कुछ हम लोग को देखने को मिल रही थी। तो ये अभी अभी के लिए आप ये समझो कि ये तीन चीजें कि पेंजिया क्या होता है, लॉरेशिया गोंडवाना क्या होता है, ऊपर वाला एरिया लॉरेशिया का, नीचे वाला एरिया गोंडवाना का, और फिर उसके बाद कुछ सालों के बाद इस प्रकार की इस स्ट्रक्चर हो गया।
और इवन आज की रेट में भी ये पूरे जो स्ट्रक्चर्स हम लोग को देखने को मिलते हैं, स्पेशली अगर हम लोग गोंडवाना लैंड की बात करें या इंडिया की बात करें तो इंडिया गोंडवाना का हिस्सा है, राइट। तो अगर इसकी हम लोग बात करें तो ये नॉर्थ ईस्ट के डायरेक्शन में, किस डायरेक्शन में याद रखना है आपको, नॉर्थ ईस्ट के डायरेक्शन में आज की रेट में भी फ्लो कर रहा है। आज की रेट में भी हमारा जो हिमालय जो है, हिमालय पर्वत, वो आज की रेट में भी बड़ा हो रहा है, उसकी हाइट इंक्रीज हो रही है। उसकी वजह यही है कि ये जो कॉन्टिनेंट है, ये लैंडमास जो है, ये जो भूमि है, धरती जो है, वो नॉर्थ ईस्ट के डायरेक्शन की तरफ मूव कर रही है। हर साल लगभग कहा जाता है कि आज की रेट में चार सेंटीमीटर हर साल इसका मूवमेंट होता है, ठीक है। अभी तक यहाँ पे आपको बातें क्लियर हुई। एक और चीज आपको बताना चाहता हूं, अब इस इमेज पर ध्यान देना, ठीक है। तो मैंने आपको क्या बताया था कि दो पार्ट में जो है टेथिस ओशियन जो था उसने दो पार्ट में इस पेंजिया को डिवाइड कर दिया था। ऊपर वाले एरिया को हम लोग लॉरेशिया बोलते हैं, नीचे वाले एरिया को गोंडवाना हमने नाम दिया है। क्वेश्चन ये आ सकता है कि गोंडवाना जो है वो कौन से कौन से कॉन्टिनेंट्स का हम लोग को देखने को मिलता है, कौन सी कौन सी कंट्रीज यहाँ पर है। तो साउथ अमेरिका की कंट्री अफ्रीका कॉन्टिनेंट जो हमें देखने को मिलता है, मडागास्कर आइलैंड जो है वो गोंडवाना का हिस्सा है, इंडिया गोंडवाना का हिस्सा है, ऑस्ट्रेलिया गोंडवाना का हिस्सा है और एंटार्क्टिका गोंडवाना का हिस्सा है। बाकी सब जो है वो लॉरेशिया का हिस्सा हम लोग को देखने को मिलता है। फिर हुआ क्या, उसके बाद हमने क्या चीज देखी कि गोंडवाना से धीरे धीरे करके सेपरेट होना शुरू हुई ये कॉन्टिनेंट्स, यानी कि फिर से सेस्मिक एक्टिविटी हुई, अर्थक्वेक हुआ, और ये ये सब चीजें जो हो रही थी वो उसमें हजारों साल लग गए, ठीक है। ये सब चीजें अलग अलग हो रही थी, ठीक है, ये कॉन्टिनेंट अलग अलग हो रहे थे। इंडिया भी जो है वो टूटा यहां से, राइट, एंटार्क्टिका ऑस्ट्रेलिया से अलग हुआ और टूट कर वो नॉर्थ ईस्ट की तरफ जो है वो मूव करने लगा। और फिर आज की डेट में जिस हम लोग इंडिया को देखते हैं, जिस जगह पर वो आकर अटैच हो गया, फंस गया, यूरेशिया के साथ आकर टकरा गया। तो इंडियन पेनिनसुला जो है वो गोंडवाना का हिस्सा है और वो आकर यूरेशिया से टकराया है जो कि लॉरेशिया का हिस्सा था, राइट। तो ये वाली चीज आपको ध्यान में रखनी है। और जब ये टकरा टकराया, और इवन एक और चीज ध्यान में रखना है, इंडिया अपने साथ मडागास्कर को भी लेकर जा रहा था, शिफ्ट हो रहा था, फिर बाद में मडागास्कर को हमने छोड़ दिया। मडागास्कर एक आइलैंड है, अगर आप देखेंगे अफ्रीका कॉन्टिनेंट की तरफ तो आप देखिएगा छोटा सा आपको इंडियन ओशन पर एक आइलैंड जो है वो नजर आएगा अफ्रीका के ईस्ट में, राइट। इंडियन ओशन पर एक आइलैंड नजर आएगा, वो मडागास्कर आइलैंड है। तो ये मडागास्कर आइलैंड और इंडिया जो है वो अलग हुए इससे, और फिर नॉर्थ नॉर्थ ईस्ट डायरेक्शन की तरफ मूव कर रहे थे और इंडिया आकर यूरेशिया से टकरा गई। जब इंडिया आकर यूरेशिया से टकराई उस समय क्या हुआ पता है, उस समय हमारा बर्थ हुआ हिमालय का। हिमालय पहले नहीं थी, बाद में आई हिमालय जब हमारा इंडिया जो है वो इससे टकराया। इसलिए तो बोलते हैं सबसे यंगेस्ट माउंटेन कौन सा है, हिमालय है, क्योंकि बाद में बने हैं ये। यार यूरेशिया पहले से ही था, इंडिया पहले से थी, फिर हिमालय बन गए। अब आप बोलोगे सर ये हिमालय कैसे बने, उस चीज को भी समझ लो, बहुत आसान भाषा में समझो। देखो आप अपने हाथ में अगर पेपर को पकड़ोगे ट्रे की तरह, जैसे ट्रे को उठा के हम लोग पानी देते हैं ना जब भी गेस्ट आते हैं घर में, तो आप ट्रे की तरह पेपर को पकड़ लो, एक पेपर को एक तरफ से इस डायरेक्शन में प्रेशर क्रिएट करो, अपने दोनों हाथ में ऐसे इस प्रकार से पकड़ के अपोजिट डायरेक्शन में, यानी कि एक दूसरे के पास में जो है वो पेपर को लेकर आओ। जब आप पेपर को एक दूसरे के पास में लेकर आओगे तो ऐस, इस टाइप का फोल्ड नहीं क्रिएट हो जाएगा। आप प्रेशर क्रिएट करोगे दोनों जगह से अंदर की तरफ, तो इस तरीके का एक फोल्ड क्रिएट हो जाएगा। तो क्या समझे आप, प्रेशर इंडिया का, इंडिया का प्रेशर यूरेशिया के पास पड़ रहा था, ऊपर यूरेशिया थी ही, ऊपर से तो प्रेशर था ही लैंड मास का। जब ये प्रेशर पड़ा तो हमने बर्थ दे दिया हिमालय को। क्लियर हुई बात को, बात आपको कि नहीं हुई बताओ? तो ये चीज थी पूरी कॉन्टिनेंटल ड्रिफ्ट थ्योरी के बारे में हमने बात करी और इस चीज के बारे में बात करी। अब ये सब चीजों के बारे में बात हम लोग क्यों कर रहे हैं तो उसके बारे में अभी आपको पता लगेगा, पहले आप थोड़ी सी थ्योरी जान लो। तो इंडिया गोंडवाना से कैसे सेपरेट हुई, तो ये बात है लगभग 140 मिलियन साल पहले। उस समय इंडिया सुपर कॉन्टिनेंट गोंडवाना का पार्ट थी। गोंडवाना और लॉरेशिया के बारे में मैंने आपको आइडिया दे दिया है। ये क्वेश्चन आ सकता है कि गोंडवाना में कौन सी कौन सी हम लोग को, अ, कॉन्टिनेंट या कंट्रीज देखने को मिलती हैं। तो साउथ अमेरिका जो आज की रेट में है, अफ्रीका जो आज की रेट में, एंटार्क्टिका और ऑस्ट्रेलिया, तो ये सब गोंडवाना का हिस्सा हुआ करते थे, राइट। और टेथिस ओशियन, आपको याद आ रहा है अभी थोड़ी देर पहले मैंने आपको एक ओशियन बताया था जिसने सेपरेट किया था गोंडवाना को यूरेशिया से। तो ये क्वेश्चन बन सकता है, यूरेशिया से या लॉरेशिया से गोंडवाना को किसके द्वारा, अ, सेपरेट किया गया, अलग किया गया, तो टेथिस ओशियन, ये चीज आपको ध्यान में रखनी है। फिर जब ये सुपर कॉन्टिनेंट स्प्लिट हुआ, अलग-अलग हुआ, तो उस समय टेक्टोनिक प्लेट एक थी जो कि इंडिया और मॉडर्न मडागास्कर की हमें देखने को मिली थी, वो ड्रिफ्ट करने लगी, वो अलग होने लगी इस जगह से, राइट। और इंडिया फिर बाद में जाकर मडागास्कर से अलग हुई, मैंने आपको मडागास्कर दिखाया था, और फिर नॉर्थ ईस्ट डायरेक्शन पर मूव करने लगी लगभग 20 सेंटीमीटर पर ईयर की स्पीड से। हर साल सिर्फ 20 सेंटीमीटर इंडिया जो है वो आज की रेट में जहां पर है उस जगह पर आ रही थी, मतलब कि यूरेशिया से टच होने के लिए आ रही थी। हर साल उसका जो मूवमेंट हो रहा था, कछुए की चाल चल रही थी, कछुए से भी कम, मतलब बहुत धीरे चाल चल रही थी, यानी कि अंदाजे के लिए कछुए का मान के चलो आप कि इतना कम, मात्र 20 सेंटीमीटर होता क्या अपनी स्केल में एक बार सेंटीमीटर को देखो, इतना सा डिस्टेंस सिर्फ एक साल में कवर करती थी, राइट। तो इसलिए इसको इतने साल लग गए यहां तक पहुंचने में। फिर बाद में आकर ये कॉन्टिनेंट टकराया, यानी कि ये पेनिनसुला टकराया यूरेशिया के साथ लगभग 50 मिलियन साल पहले, राइट। और फिर हिमालय को बर्थ दिया, हिमालय जो है वो ऊंचा हुआ टकराने के कारण प्रेशर क्रिएट हुआ और वो हिमालय बन गया, जिस चीज के बारे में मैंने आपको बताया था। आज की रेट में इंडिया अभी भी मूव कर रही है किस डायरेक्शन में, अगर ये क्वेश्चन आ जाए तो नॉर्थ ईस्ट डायरेक्शन आपको ध्यान में रखना है। नॉर्थ ईस्ट डायरेक्शन में आज की रेट में भी इंडिया मूव कर रही है, आज की रेट में भी हिमालय जो है वो बढ़ रहा है, क्योंकि प्रेशर क्रिएट होगा तो हिमालय बढ़ेगा ही बढ़ेगा, है ना। और स्पीड जो है वो आज की रेट में 4 सेंटीमीटर पर ईयर की बताई जाती है, लगभग 4 सेंटीमीटर प्रति वर्ष की स्पीड बताई जाती है, ठीक है। तो ये वाली चीज आप लोग को ध्यान में रखनी है। अब आप बोलोगे सर पहले 20 सेंटीमीटर अब 4 सेंटीमीटर, अरे पहले इंडियन पेनिनसुला के आगे कुछ नहीं था, कुछ भी नहीं था। आज की रेट में उसके आगे यूरेशिया है, यूरेशियन प्लेट है, जिसका भी तो प्रेशर पड़ता है ना, जो रेजिस्ट करती है इंडिया को, आगे नहीं बढ़ने देती। नहीं तो स्पीड 20 सेंटीमीटर प्रति सेकंड की आज भी हम लोग रखें, राइट, नहीं रख पा रहे क्योंकि वहां से भी सामने से भी प्रेशर है। आप अपनी गाड़ी खाली रोड में चलाओगे, राइट, खाली रोड में चला रहे हो आप अपनी गाड़ी, अब आप आराम से अच्छी स्पीड में फ्री फ्लो चला सकते हो। अब आपको जो है वो आगे सामने रखी हुई गाड़ी को पीछे से धक्का देना है तो आपकी गाड़ी की तो स्पीड कम होगी ना, सामने वाली गाड़ी रेजिस्ट करेगी, राइट। तो ये वाली चीज है इस प्रकार से। तो यहाँ तक तो आप बात समझ गए हो, ठीक है। अब थोड़ी सी चर्चा इंडियन मानसून के बारे में भी कर लेते हैं, ठीक है। चलो इंडियन मानसून के बारे में थोड़ी देर से बताऊंगा, पहले ये वाला टॉपिक आपको समझा देता हूं जो न्यूज में था, क्योंकि वो अभी इंडियन मानसून के बारे में समझाएंगे बट वो इस टॉपिक से उतना ज्यादा रिलेट नहीं करता है, करता तो है बट उतना समझदारी के लिए उतना नहीं करता है कि इस कॉन्सेप्ट को समझने के लिए, बट फिर भी बता दूंगा इंडियन मानसून के बारे में। तो आज की डेट में अभी एक स्टडी हुई है जिसमें बताया जा रहा है कि हमारे इंडिया का जो मानसून है, आज जो हमारे इंडिया का जो मानसून है, पहले इंडिया के अंदर ऐसा मानसून नहीं हुआ करता था। इंडिया के अंदर जो मानसून हुआ करता था पहले, वो जैसा आज की डेट में ऑस्ट्रेलिया में जो मानसून हम लोग को देखने को मिलता है वैसा पहले इंडिया में मानसून हुआ करता था। ये क्या न्यूज है, इस चीज को समझो। तो अभी एक रीसेंट स्टडी हुई है जिसमें बताया गया है, स्टडी की गई फॉसिल लीव्स की, जो जीवाश्म पत्तियां जो होती हैं, जो पुरानी पत्तियां, जो पत्तियां 25 मिलियन साल पहले हुआ करती थी, तो उसके फॉसिल पाए गए, तो उसकी स्टडी की गई। स्टडी में साइंटिस्ट रिसर्चर को यह मिला स्टडी करके कि ये जो पत्तियां हैं ये दिखा रही हैं कि जिन क्लाइमेट पर ये पत्तियां जो है वो उगती हैं, यानी कि इन पत्तियों को जिन क्लाइमेट की आवश्यकता होती है वो क्लाइमेट आज की डेट में ऑस्ट्रेलिया के अंदर है, राइट। मतलब कि इंडिया में उगी हुई पत्ती 25 मिलियन साल पहले ये दर्शा रही है कि आज की डेट में जो ऑस्ट्रेलिया का जो मानसून जिस प्रकार का है वैसा पहले इंडिया में मानसून हुआ करता था। अब सिंपल सी चीजें मैं आपको ऑलरेडी बता ही चुका हूं कि पहले के समय पे इंडिया भी तो किस कहां पर थी, साउथ में थी ना, सदर्न हेमिस्फीयर पर इंडिया थी, तो ऑस्ट्रेलिया भी उसी का हिस्सा है, गोंडवाना कॉन्टिनेंट का, सुपर कॉन्टिनेंट का, है ना, तो ऑस्ट्रेलिया भी उसका हिस्सा है। तो इंडिया की जो पत्ती जिस प्रकार की पहले होगी उसी प्रकार की तो आज की डेट में ऑस्ट्रेलिया की पत्तियां होंगी। अब ऑस्ट्रेलिया का मानसून होगा या क्लाइमेट होगा, क्योंकि ऑस्ट्रेलिया साउथ में है, इंडिया भी पहले साउथ में थी, इसी लैटिट्यूड में थी, बट इंडिया ने क्या किया, मूव करके हायर लैटिट्यूड पे आ गई, और हायर लैटिट्यूड पे आएगी तो ऑब्वियस ही बात है कि टेम्परेचर चेंज होगा ही होगा, क्लाइमेट चेंज होगा ही होगा, राइट। तो ये कॉन्सेप्ट है समझने का कि ऐसा क्यों हुआ। तो अगर आपने ये वाली चीज कॉन्टिनेंटल ड्रिफ्ट थ्योरी पढ़ी होगी तो आप तुरंत क्लिक कर जाओगे कि ऑस्ट्रेलिया के साथ कैसे रिलेट किया, क्योंकि ऑस्ट्रेलिया और इंडिया एक ही सुपर कॉन्टिनेंट का हिस्सा थे, गोंडवाना का, है ना। और फिर इंडिया ड्रिफ्ट कर गई ऊपर की तरफ, ऑस्ट्रेलिया जो है वो ईस्ट की तरफ ड्रिफ्ट कर गई थोड़ा, है ना। तो हमने क्या देखा, ऑस्ट्रेलिया तो अभी भी सदर्न हेमिस्फीयर पर है, बट इंडिया नॉर्थ की तरफ मूव कर गई। तो जब पुरानी पत्तियों की जब स्टडी की गई, जिस समय जो इंडिया जो थी वो इसी सब इसी के आसपास थी, यानी कि 25 मिलियन साल पहले की भी बात करें तो भी क्लाइमेट का ऐसा, अगर पेड़ की बात कर रहे हैं तो पत्तियों का क्लाइमेट जो है, मतलब जो रिकॉर्ड किया गया, तो वो इस तरीके से दर्शा रहा था कि आज की डेट में जो सदर्न हेमिस्फीयर में जैसा क्लाइमेट है वैसा क्लाइमेट एक समय पर इंडिया पे हुआ करता था। तो इसने कॉन्टिनेंटल ड्रिफ्ट थ्योरी की चीज बताई, राइट। तो इसलिए आपको कॉन्टिनेंटल ड्रिफ्ट थ्योरी को पढ़ना जरूरी था पहले, तब जाकर ये कॉन्सेप्ट क्लियर होता, राइट। तो ये वाली चीज है। तो और पुरानी चीजों को समझकर, पुराने इंडियन मानसून को समझकर कि किस प्रकार से इंडियन मानसून चेंज हो सकता है, तो वो मदद करेगा आने वाले समय में कैसा मानसून होगा उसकी हमें प्रेडिक्शन प्रोवाइड करा देगा। यानी कि पहले कैसा क्लाइमेट था, ये क्लाइमेट कैसे और चेंज हो सकता है आने वाले समय में, उसकी बेटर अंडरस्टैंडिंग जो है ये क्रिएट करने में मदद कर रही है ये स्टडी, ठीक है। तो इसलिए ये स्टडी इंपॉर्टेंट है। स्टडी से रिलेटेड कुछ बातें करें तो मॉर्फोलॉजिकल कैरेक्टर्स जो हमें देखने को मिलते हैं, जो पत्तियां हैं उसका, उसकी रूपात्मक विशेषता यानी कि पत्तियों को देखा गया, राइट, उसके कैरेक्टरिस्टिक्स को देखा गया फॉसिल लीव्स के, राइट, पुरानी पत्ती यानी कि जो फॉसिल बन गई थी पूरी, तो उसको देखा गया। और इन सब पत्तियों को अलग-अलग जगह से कलेक्ट किया गया, जैसे कि हम बात करें डेक्कन वॉल्केनिक प्रोविंस से कलेक्ट किया गया। ये चीज आपसे पूछी जा सकती है। ईस्ट गारो हिल्स कहां पर है, ऐसा क्वेश्चन आ सकता है प्रीलिम्स में, तो आपको मेघालय ध्यान में रखना है। गुरा माइन कहां पर है, ऐसा क्वेश्चन आएगा तो आपको राजस्थान ध्यान में रखना है कि राजस्थान में गुरा माइंस है। और माकुम कोलफील्ड कहां पर है, अगर ऐसा आ जाए तो आसाम आप ध्यान में रखना। तो देखो यहां यहां से पत्तियां कलेक्ट की गई और उस पर स्टडी की गई। स्टडी करके पता लगा कि यार ये तो क्लाइमेट तो अलग बता रहा है, आज की रेट में जैसा इंडिया के अंदर क्लाइमेट, इंडिया के अंदर आज की रेट में मानसून जैसा है वैसा तो इन पत्ती में कुछ नहीं दिखाई दे रहा। पत्तियों की स्टडी की गई, पत्तियों के एपेक्स को देखा, राइट, उसके बेस को देखा, उसके शेप्स को देखा, तब लगा कि यार जो ये पत्ती दिखा रही है कि किस प्रकार का क्लाइमेट पहले हुआ करता था वैसा आज की रेट में नहीं है। बट अगर हम लोग ऑस्ट्रेलिया की तरफ देखेंगे, ऑस्ट्रेलिया में कैसा मानसून है, अगर आज की रेट में हम लोग देखें तो लग रहा है कि हाँ यार पहले ऑस्ट्रेलिया जैसा मानसून हुआ करता था इंडिया में भी। तो चीजें कहाँ चली गई, चीजें कॉन्टिनेंटल ड्रिफ्ट थ्योरी की तरफ चली गई कि अच्छा पहले के समय पे गोंडवाना था इसलिए ऐसा हो रहा है कि हमें चेंजेस नजर आ रहे हैं मानसून में, राइट। तो ये वाली चीज आपको समझनी है, राइट। और ये रिजल्ट इंडिकेट यही चीज करता है कि फॉसिल की जो पत्तियां जो इंडिया में हमें देखने को मिली उसने ऑस्ट्रेलियन टाइप मानसून को अडॉप्ट किया था, राइट, जो कि आज की डेट में इंडियन मानसून हमें नहीं देखने को मिल रहा है, राइट, जिस प्रकार का जैसा कि वो पत्ती बता रही है, राइट। और यही चीज बताई गई कि इंडिया जो है वो गोंडवाना से सेपरेट हुई थी और 9000 किलोमीटर नॉर्थ की तरफ जो है वो मूव कर गई थी, राइट, सदर्न हेमिस्फीयर से। तो मैंने आपको क्या बोला, सदर्न हेमिस्फीयर पे ऊपर की तरफ मूव करेंगे तो लैटिट्यूड में चेंजेस आ रहे हैं, अब लैटिट्यूड में चेंजेस आएंगे तो डायरेक्टली क्लाइमेट, टेम्परेचर सब चीज में चेंज आएगा ही आएगा, राइट। तो ये वाली चीज हम लोग को देखने को मिली और लगभग इसको 160 मिलियन साल लग गए थे टच करने में यूरेशिया को, राइट। और फिर जब ये रिकंस्ट्रक्टेड टेम्परेचर डेटा को देखा गया तो उसमें मिला हमें कि क्लाइमेट जो था वो गर्म था, ट्रॉपिकल से सब ट्रॉपिकल की तरफ आगे बढ़े तो उसमें फॉसिल की जो साइट्स थी उनको जब स्टडी किया गया तो उसमें भी टेम्परेचर वेरी कर रहा था। पहले एक जगह पर जो टेम्परेचर हुआ करता था वो सोलह, अ, 16.3 डिग्री सेल्सियस से लेकर 21.3 21.3 डिग्री सेल्सियस का डिफरेंस दिखा रहा था कि मतलब कि पहले जो इंडिया का जो टेम्परेचर था वो अलग था, अभी अलग है। क्यों अलग है हम जान गए ना कि शिफ्ट हो रहा है, लैटिट्यूड में चेंज आ रहा है, इसलिए टेम्परेचर अलग हुआ है ना। तो ये अंडरस्टैंडिंग रखो अपने अंदर। और सभी फॉसिल की जितनी भी साइट्स थी वहां पर एक्सपीरियंस किया गया कि पहले बहुत तेज बारिश हुआ करती थी। एक चीज और मैं आपको बताता हूं, एक स्टडी के थ्रू यह भी पता लगा था आज की डेट में जो हमारा राजस्थान जो है ना, वहां पर मछलियों की हड्डियां भी पाई गई थी, राइट। मछलियों की, मतलब एक समय पर वो जो रेगिस्तान जो था वो समुद्र हुआ करता था, यानी कि वहां पर पानी हुआ करता था। इवन प्लांट्स, पेड़, कहा जाता है कि कुछ एरिया पर वहां के फॉरेस्ट भी हुआ करते थे, जंगल हुआ करता था, राइट। तो इंडिया पहले, क्योंकि वो क्लाइमेट जो है वो सपोर्ट करता था ये सब एक्टिविटी को, और अभी का जो क्लाइमेट है लैटिट्यूड में जो शिफ्ट हुआ वो क्लाइमेट सपोर्ट नहीं कर रहा है। तो ये चीज है मेन जो आपको समझने वाली है, राइट। और रेनफॉल भी वेरी करती थी, 191.6 सेंटीमीटर से 232 सेंटीमीटर का वेरिएशन हम लोग को इसमें देखने को मिलता था, रेनफॉल में भी, बारिश में भी, है ना। तो ये वाली चीज है। तो ये चीज आपको तो क्लियर हो गई, राइट। तो बट अपने थोड़ी सी मानसून की भी चर्चा करी तो मानसून के बारे में भी थोड़ी सी कुछ चीजें जान लो। तो अगर क्वेश्चन आता है कि इंडिया का क्लाइमेट कौन सा क्लाइमेट है, तो आपको ध्यान में रखना है मानसून टाइप क्लाइमेट है इंडिया का। और एशिया के अंदर इस प्रकार का जो क्लाइमेट है वो साउथ से साउथ ईस्ट में पाया जाता है, राइट, देखने को मिलता है। चार सीजनल डिवीजन में से हम लोग को देखने को मिलता है इंडिया के अंदर मानसून के दो डिवीजन है। एक तो साउथ वेस्ट मानसून, आपने सुना होगा इसके बारे में, और एक रिट्रीटिंग मानसून जिसको हम लोग नॉर्थ ईस्ट मानसून भी जो है वो कहते हैं। साउथ वेस्ट मानसून से रिलेटेड कुछ फैक्ट्स जानो आप, जैसे कि इसमें जो जो बारिश जो होती है, रेनफॉल जो हमारे यहाँ होती है, वो जून से लेकर सितंबर के बीच में जब रेनफॉल होती है तो रेनफॉल साउथ वेस्ट की तरफ से आती है, साउथ वेस्ट मानसून की तरफ से आती है। तो क्वेश्चन ये बन सकता है कि जून और सितंबर के बीच में जो बारिश होती है उसके लिए कौन सा मानसून रिस्पॉन्सिबल है, क्योंकि ऐसा क्वेश्चन पहले आ चुका है। तो साउथ वेस्ट आपको याद रखना है, बस फैक्ट एक ध्यान में रखना है। रिट्रीटिंग मानसून जो होता है वो अक्टूबर और नवंबर ठंडियों के समय पे जो वर्षा होती है, बारिश होती है, वो रिट्रीटिंग मानसून वाली होती है कि एक बार मानसून जो है वो वापस जा रहा है, राइट, तो वो चीज कही जाती है उसको। और अच्छा, आप मुझे नीचे कमेंट बॉक्स पर कुछ फेस्टिवल्स के नाम लिखकर बताएं कि कौन से कौन से फेस्टिवल्स हम लोग को साउथ वेस्ट मानसून पर देखने को मिलते हैं इंडिया के अंदर और रिट्रीटिंग मानसून सीजन पर देखने को मिलते हैं। बताओ जरा कौन से कौन से फेस्टिवल हैं, इसके बारे में भी पहले पढ़ा चुका हूं मैं। तो कौन से कौन से फैक्टर्स हैं जो कि साउथ वेस्ट मानसून को बनाने में इन्फ्लुएंस करते हैं। तो आपको क्या क्या चीजें ध्यान में रखनी है, तीन चार फैक्टर याद रखने हैं, जैसे कि हीटिंग और कूलिंग वाला फैक्टर, जमीन का और पानी का, जो कि लो प्रेशर क्रिएट करता है लैंडमास के ऊपर, जमीन के ऊपर, और समुद्र में हम लोग को हाई प्रेशर देखने को मिलता है। और आप बचपन से पढ़ते हुए आ रहे हो कि लो प्रेशर जहां पर भी बिल्डअप होता है वहां पर उसकी तरफ जो है वो हवाएं आती है, विंड जो है वो लो प्रेशर की तरफ मूव करती है हाई प्रेशर से। समुद्र में हाई प्रेशर बना, जमीन में लो प्रेशर बना, तो क्या हो रहा है, समुद्र से जमीन की तरफ जो है वो विंड आ रही है। तो अभी जो साउथ वेस्ट मानसून में क्या होता है, समुद्र से ही तो हवा आती है इंडिया की तरफ, है ना। और फिर हमारा हिमालय जो है उन हवाओं को टकरा के रोक देता है, बोलता है चलो चलो वापस जाओ, यहीं पर ही वर्षा करो, उस तरफ मत जाना। और हमारा हिमालय आपको ये भी पता होगा वो उधर से उस तरफ से, यानी कि चाइना की तरफ से और ये है ना तिब्बत, इसकी तरफ से जो ठंडी हवा आती रहती है उसको रोकता है ये, राइट। ये हमारा हिमालय, तो ये हमारा हिमालय भी हमें, हमारे जो आज की डेट में जो मानसून जो बना है उसके लिए हिमालय भी रिस्पॉन्सिबल है। तो एक फैक्टर हिमालय भी है, वो भी याद रखना, अभी आगे चल के बताऊंगा वैसे। तो लो प्रेशर और हाई प्रेशर का मैं आपको समझा रहा था कि कॉन्सेप्ट ये कैसा होता है, लो प्रेशर और हाई प्रेशर। इसको समझने के लिए आप अपने घर में, पता है आपको कि आप कुछ भी, जैसे पानी आप गर्म कर रहे हो, ठीक है, आप अपने घर में जब पानी गर्म करते हो क्या होता है, आप देखते हो कि भाप जो है वो बनती है। अब भाप बन रही है तो कहाँ जा रही है, आपको दिख रहा है भाप बन के ऊपर की तरफ जा रही है। आप बोलोगे सर ऊपर की तरफ भाप बन के जा रही है। मैं बोलता हूं सूरज है, सूरज ने धरती को, जमीन को गर्म किया तो गर्माहट जहां पर भी होगी, गर्मी जहां पर भी होगी, हवा ऊपर की तरफ राइज करेगी। तो ये चीज ध्यान में रखना, जब भी, भी गर्मी होती है, जब भी, भी हमें देखने को मिलता है कि, अ, टेम्परेचर इंक्रीज होता है, तो जमीन मतलब कहीं से भी हवा जो होती है गर्म होती है, और हवा जब गर्म होती है तो हल्की हो जाती है और वो ऊपर की तरफ मूव कर जाती है। जैसे कि केस आपने इसमें देखा कि जब भी, भी आप पानी गर्म करते हो एवापोरेशन होता है, ऊपर की तरफ हवा चली जाती है। अब मैंने देखा कि जमीन पर गर्मी हुई, हमारे यहाँ पे गर्मी का मौसम आया, सूरज ने हमारी धरती को, हमारी जमीन को जो है वो, हमारे इंडिया की जमीन को गर्म कर दिया। अब जब जमीन को गर्म किया, और सिर्फ जमीन की बात नहीं है, हमारे यहाँ पर जैसे, अ, प्लेटूज वगैरह है, पठार वगैरह है, राइट। अगर स्पेशली इसमें मेन रोल जो होता है वो वाले प्लेटू का होता है, क्या बोलते हैं ये तिब्बत प्लेटू का मेन रोल इसमें हम लोग को देखने को मिलता है, जिसको सूरज गर्म कर देता है। गर्म करता है तो हवा ऊपर की तरफ जा रही है। अब जब हवा ऊपर की तरफ जा रही है तो मैंने आपको क्या समझाया था, लो प्रेशर जहां पर भी क्रिएट होता है तो हवा ऊपर की तरफ जा रही है, नीचे खाली हो गया, खाली हो गया मतलब लो प्रेशर बन गया। हवा हाई प्रेशर से लो प्रेशर की तरफ आती है। समुद्र में हाई प्रेशर होता है और हाई प्रेशर से हवा लो प्रेशर की तरफ मूव कर जाती है। ठीक है, समझ में आई वाली बात आपको? तो हीटिंग और कूलिंग का डिफरेंशिएशन जमीन पर और पानी पर, ये एक इंपॉर्टेंट फैक्टर होता है मानसून लाने के लिए। और जहां पर लैंडमास जो होता है, इंडिया की जो जमीन होती है वहां पर लो प्रेशर रहता है, समुद्र जो रहता है वहां पर हाई प्रेशर हम लोग को देखने को मिलता है। फिर आईटीसीजेड की यहां पर बात होती है, इंटर ट्रॉपिकल कन्वर्जेंस जोन की हम लोग को बात फिर देखने को मिलती है। फिर जब इस प्रकार का जब हाई प्रेशर का फिनोमिना क्रिएट होने लगता है तो गंगा नदी का, गंगा का जो प्लेन हम लोग को, गंगा नदी का जो प्लेन हम लोग को देखने को मिलता है, वहां पर गर्मियों के समय पर ये आईटीसीजेड जो है वो शिफ्ट कर जाता है, यानी कि बहुत तेज वहां पर गर्मी हो रही होती है, लो प्रेशर ऊपर की तरफ जा रहा होता है, तो ये आईटीसीजेड जो है वो शिफ्ट कर जाता है इक्वेटर से 5 डिग्री नॉर्थ की तरफ। और जैसे ही ये 5 डिग्री नॉर्थ की तरफ शिफ्ट करता है, इसे हम लोग मानसून ट्रफ भी बोलते हैं, और फिर मानसून सीजन हम लोग को देखने को मिलता है, राइट। तो ये दूसरा फैक्टर क्या हो गया, लिखोगे आप। पहला फैक्टर आपने देखा heating cooling, right, low pressure high pressure, right, और कॉन्सेप्ट समझ लिया आपने वाले। दूसरा फैक्टर आईटीसीजेड का हम लोग को देखने को मिलता है, इंटर ट्रॉपिकल कन्वर्जेंस जोन का।
तीसरा फैक्टर हमें देखने को मिलता है कि हाई प्रेशर का एरिया जो है वो मडागास्कर के ईस्ट में हम लोग को देखने को मिलता है। अप्रोक्सीमेटली इंडियन ओशन पर 20 डिग्री साउथ पर ये हाई प्रेशर क्रिएट होता है। अब ये मडागास्कर कहां पर है? इंडियन ओशन पे, समुद्र के पास ही है। और इंडिया से अगर आप मडागास्कर को देखोगे कहां पर आपको दिखाई देगा? साउथ वेस्ट की तरफ दिखाई देगा। तो साउथ वेस्ट में हमने क्या बोला, एक हाई प्रेशर का जोन क्रिएट हो रहा है। इंडिया में लो प्रेशर का जोन क्रिएट हो रहा है। तो हाई प्रेशर से हवा कहां पर आएगी? लो प्रेशर की तरफ आएगी। हवा जब आएगी तो अपने साथ क्या लेकर आएगी? बादल लेकर आएगी, राइट। क्योंकि सूरज तो इस वाले एरिया को भी गर्म कर रहा है, राइट। अब गर्म जहां पर भी हो रहा है, इवेपोरेशन हो रहा है, इवेपोरेशन हो रहा है तो ऊपर बादल बन रहा है, समुद्र के ऊपर बादल बन रहे हैं। और ये हवा जो होती है, हाई प्रेशर जो होती है, वो अपने साथ विंड जो होती है बादल को भी अपने साथ ढकेल कर लाती है। समझे आप बात को? तो ये वाली चीज है। इसके अलावा मैंने आपको बोला था एक फैक्टर होता है तिब्बत, जो तिब्बत का जो पठार हम लोग को देखने को मिलता है, तो गर्मियों के सीजन पे बेहद गर्म हो जाता है वो, राइट, बेहद गर्म हो जाता है। और जब भी, भी गर्म होगा तो वर्टिकल एयर करंट ऊपर की तरफ जो है वो हवा जाती हुई हम लोग को नजर आएगी। तो उस समय हम लोग देखते हैं कि इस प्लेटू पर लो प्रेशर क्रिएट हो जाता है और ये समुद्र से 9 किलोमीटर की ऊंचाई पर लो प्रेशर क्रिएट हो रहा है। समुद्र से 9 किलोमीटर की ऊंचाई पर लो प्रेशर ऊपर क्रिएट हो रहा है, तो ऊपर के बादल जो होंगे वो यहां पर आ जाएंगे, शिफ्ट करेंगे। बात समझे आप? और ना ही सिर्फ इतना, ऊपर चलती है westerly jet stream. Westerly jet stream का मूवमेंट भी हम लोग को देखने को मिलता है। वेस्टर्ली चलती है, नॉर्थ पर हम लोग को देखने को मिलती है, हिमालय के नॉर्थ पर वेस्टर्ली चल रही होती है। और ट्रॉपिकल ईस्टर्ली जेट स्ट्रीम का भी प्रेजेंस हम लोग को इंडियन पेनिनसुला के ऊपर समर पर देखने को मिलता है। तो ये जो, ये जो हवाएं होती हैं, जेट स्ट्रीम जो होती हैं, ये भी अपने साथ जो है वो बादलों को लेकर आती है, राइट, और फिर वर्षा करती है हमारे इंडिया के अंदर। अब देखिए ट्रॉपिकल ईस्टर्ली जेट की मौजूदगी भी एक फैक्टर है जो कि इंडियन मानसून को इन्फ्लुएंस करती है और इसे हम कहते हैं अफ्रीकन ईस्टर्ली जेट। अब मैं आपको एल नीनो सदर्न ऑसिलेशन के कॉन्सेप्ट को भी समझाता हूं। तो नॉर्मल तौर पर जब भी, भी tropical eastern south Pacific ocean, ठीक है, किसकी बात कर रहा हूं मैं? साउथ पैसिफिक ओशियन की बात कर रहा हूं, पैसिफिक इंडियन ओशियन की बात नहीं कर रहा। जब यहां पर हाई प्रेशर हम लोग को देखने को मिलता है और ट्रॉपिकल ईस्टर्न इंडियन ओशियन पर लो प्रेशर हम लोग को देखने को मिलता है, तो पैसिफिक ओशियन से हवा इंडियन ओशियन की तरफ आती है। बट कुछ सालों में ये रिवर्स हो जाता है, मतलब कि प्रेशर कंडीशन जो होती है वो ईस्टर्न पैसिफिक ओशियन की लो हम लोग को देखने को मिलती है, जहां पर लो, लो प्रेशर होता है, और इंडियन ओशियन पर हाई प्रेशर हमें देखने को मिलता है। तो इंडियन ओशियन से हवा जो होती है वो किस तरफ जाती है? वो इसकी तरफ जाती है, राइट, वापस रिवर्स के डायरेक्शन में हम लोग को देखने को मिलती है, हवा चली जाती है इंडियन ओशन से। तब हम लोग को बैड मानसून की स्थिति देखने को मिलती है, क्योंकि इंडियन ओशन के पास, इंडियन ओशन पर बनाए गए सूरज ने जितने भी बादल बनाए थे वो वापस ढकेल के पैसिफिक की तरफ चले गए। तो इस पीरियड के अंदर जो चेंज हम लोग को प्रेशर कंडीशन में देखने को मिलता है उसे हम लोग सदर्न ऑसिलेशन कहते हैं, राइट। तो ये वाली चीज है जिसके बारे में आप लोग को एक आइडिया होना चाहिए, एक जानकारी होनी चाहिए, राइट। और काफी इंपॉर्टेंट टॉपिक है इंडियन मानसून का और कॉन्टिनेंटल ड्रिफ्ट थ्योरी का, right, general studies point of view से, क्योंकि देखो current affairs में जो भी चीज आएगी और जीएस में जो भी चीज आएगी वो आपस में इंटरलिंक होगी। आप ज-, आप जनरल स्टडीज की जो आप तैयारी कर रहे हो और current affairs में अगर ये सब टॉपिक्स आप देख रहे हो, कॉन्टिनेंटल ड्रिफ्ट, इंडियन मानसून, इसको आपको अपने पास अच्छे से थरो करके रखना है, क्योंकि ये सब ऐसे टॉपिक्स होते हैं जिनसे रिलेटेड एग्जाम में आपसे क्वेश्चन पूछे जाएंगे। आप तो बोल रहे हो जीएस के लिए मैं तो पूरा जीएस पेपर 1 2 3 4 कवर कर रहा हूं, बट सिविल सर्विसेज के अंदर क्या होता है, current affairs में जो चीज आती है उसी को जीएस के साथ लिंक करके आपको जीएस के क्वेश्चन बना के दे दिए जाते हैं। इसलिए तो मैं बोलता हूं, मैं जो पढ़ा रहा हूं यहाँ पर और दावे के साथ कहता हूं, उसकी प्रूफ भी देता हूं नीचे डिस्क्रिप्शन पर कि मैं जो पढ़ा रहा हूं उन्हीं से रिलेटेड क्वेश्चंस बनेंगे। रिवीजन करते रहा करो, जो इंस्ट्रक्शंस देता हूं कि आपको इन टॉपिक पर बिल्कुल कॉन्सेंट्रेट करके अच्छे से पढ़ना, इससे रिलेटेड और डिटेल्स हासिल करनी है, वो किया करो, राइट। तो जो टास्क देता हूं, जो बोलता हूं वो किया करो, उससे फायदा आप ही को मिलेगा। अब हम लोग डिस्कस करेंगे पेपर 2 के टॉपिक्स को। पेपर 1 से रिलेटेड इतने ही टॉपिक्स थे, आज थोड़े ज्यादा टॉपिक्स थे, बट फिलहाल मतलब वैसे तो नॉर्मल तौर पर हमें नहीं देखने को मिलता जीएस 1 से रिलेटेड 3-4 टॉपिक आ जाए, राइट, एक दो इक्का दुक्का ही ज्यादातर देखने को मिलते हैं और कभी-कभी इस प्रकार के लेंदी, लेंदी टॉपिक थोड़े से आ जाते हैं। अब देखो ड्रग 2 डीऑक्सी डी ग्लूकोज की यहां पर हम लोग बात करेंगे, टू डी जी की हम लोग बात करने वाले हैं। तो ये क्या है इसको हम लोग समझते हैं। तो बताया जा रहा है DCGI, drug controller general of India, इन्होंने इमरजेंसी अप्रूवल जो है वो दे दिया है, राइट, डीआरडीओ की टू डीजी ड्रग को, टू डीजी दवाई को, कोरोना वायरस के जो मॉडरेट से सीवियर केसेस जो हम लोग को देखने को मिलते हैं उनका इलाज करने के लिए अब डीआरडीओ की इस दवाई का उपयोग किया जाएगा। तो ये दवाई किसकी है आपको ध्यान में रखना है, डीआरडीओ की। Two deoxy D glucose, two DG दवाई जो है वो डीआरडीओ के द्वारा बनाई गई है। टू डीजी मदद करती है रिकवरी करने में, जो भी हॉस्पिटलाइज पेशेंट होते हैं वो जल्दी से जल्दी रिकवर कर सकें और उनके जो ऑक्सीजन की जो डिपेंडेंसी होती है वो खत्म हो जाती है, राइट, यानी कि इस दवाई को लेने के बाद ऑक्सीजन की जरूरत नहीं पड़ती है उनको, डिपेंडेंसी जो होती है वो खत्म हो जाती है। ये जो दवाई है टू डीऑक्सी डी ग्लूकोज, इसे डीआरडीओ की institute of nuclear medicine and allied science, जो कि हम लोग को, अ, देखने को मिलती है, डीआरडीओ की एक इंस्टीट्यूट है न्यूक्लियर मेडिसिन की, राइट। तो इन्होंने हैदराबाद की डॉक्टर रेड्डी लेबोरेटरीज के साथ कोलैबोरेशन करके ये दवाई बनाई है, ठीक है। तो ये वाला एक फैक्ट आपको थोड़ा सा पता होना चाहिए। अब बात करेंगे आर्कटिक साइंस मिनिस्टेरियल मीटिंग के बारे में, तो इसके बारे में थोड़ी सी हम लोग चर्चा करने जा रहे हैं। तो इंडिया जो है गाइस पार्टिसिपेट कर रही है तीसरी आर्कटिक साइंस मिनिस्टेरियल मीटिंग में। ये एक ग्लोबल प्लेटफॉर्म हम लोग को देखने को मिलता है जहां पर डिस्कस किया जाता है रिसर्च और कॉर्पोरेशन को आर्कटिक क्षेत्र में, कि आर्कटिक क्षेत्र में जो है वो रिसर्च किया जाए और कंट्री जो है वो मिलकर कॉपरेट करें और ज्यादा से ज्यादा आर्कटिक क्षेत्र में रिसर्च करने के ऊपर काम करें, आर एंड डी पर काम करें। कुछ फैक्ट्स की बात करते हैं इसी से रिलेटेड, तीसरी आर्कटिक साइंस मिनिस्टेरियल मीटिंग से रिलेटेड। तो पहली तो मीटिंग जो है थी वो ए एस एम वन और ए एस एम टू जो कि यूनाइटेड स्टेट्स में हुई थी 2016 में और जर्मनी में हुई थी 2018 में। तो यूएस और जर्मनी में ये दो मीटिंग हुई है अभी तक, राइट, इसकी।
और तीसरी जो मीटिंग है इसे ऑर्गेनाइज किया जा रहा है आइसलैंड और जापान के द्वारा, और पहली मिनिस्टेरियल मीटिंग जो है वो एशिया के अंदर ये हमें देखने को मिल रही है। ये मीटिंग जो है वो डिजाइन की गई है अपॉर्चुनिटीज प्रोवाइड कराने के लिए वेरियस स्टेक होल्डर्स को, जिससे कि वो साथ में मिलकर ये समझ सकें, आर्कटिक क्षेत्र में डेवलपमेंट के बारे में समझ सकें, एंगेज हो सकें, मिलकर काम कर सकें, मॉनिटर, मॉनिटर कर सकें आर्कटिक क्षेत्र को। क्यों मॉनिटर करना है आर्कटिक क्षेत्र को? क्योंकि गाइस आज की डेट में क्लाइमेट चेंज हम लोग को देखने को मिल रहा है, टेम्परेचर लेवल इंक्रीज हो रहा है, और आर्कटिक क्षेत्र को मॉनिटर करके पता लगा सकते हैं कि कितनी जो बर्फ है वो पिघल रही है, कितने ग्लेशियर्स पिघल रहे हैं, आइस शीट्स कितनी तेजी से मेल्ट हो रही है, जिससे कि एक्शंस लिए जा सकें उसके अकॉर्डिंग, राइट। और ये जब मेल्ट होगी तो क्या होगा पता है, समुद्र का लेवल इंक्रीज होगा, और समुद्र का लेवल जब इंक्रीज होगा तो काफी सारे बताया जा रहा है छोटे-छोटे आइलैंड समुद्र के नीचे आ जाएंगे, मतलब कि वहां पर लाइफ बचेगी नहीं, जो आज की डेट में लाइफ है ना वो बचेगी नहीं। तो ये बहुत बुरी स्थिति आने वाले समय में हो सकती है। और इस साल की जो थीम है इसकी वो है नॉलेज फॉर सस्टेनेबल आर्कटिक। तो ये चीज आपको थोड़ी सी ध्यान में रखनी है। और इस प्रकार के इंटरनेशनल कोलैबोरेशन की और कॉपरेशन की क्या आवश्यकता आर्कटिक क्षेत्र के लिए, तो मैंने आपको समझा ही दिया, एक आइडिया दे दिया। आर्कटिक वार्मिंग, इस क्षेत्र पर गर्मी हो रही है, टेम्परेचर इंक्रीज हो रहा है, आइस मेल्ट हो रही है, जो कि दुनिया भर का मेन कंसर्न आज की डेट का हम लोग को देखने को मिल रहा है। तो क्लाइमेट को रेगुलेट करने के लिए ये बहुत ही इंपॉर्टेंट एरिया हम लोग को देखने को मिलता है, जिसकी प्रॉपर मॉनिटरिंग की आवश्यकता होती है। सी लेवल्स के बारे में मैंने आपको समझाया कि ये जब मेल्ट होते हैं तो सी लेवल इंक्रीज होता है, उसकी मॉनिटरिंग करनी होती है। बायोडाइवर्सिटी को मेंटेन करने के लिए, क्योंकि सी लेवल इंक्रीज होगा, टेम्परेचर इंक्रीज होगा, तो ऑब्वियसली बात है काफी सारी जो स्पीसीज है वो लुप्त हो जाएंगी। काफी सारे ऐसे जो एरिया है जहां पर इन स्पीसीज का घर है, हैबिटेशन, वो खत्म हो जाएगा क्योंकि वो पानी के नीचे चला जाएगा। मोर ओवर हम लोग को काफी सारे एविडेंस देखने को मिल रहे हैं कि आर्कटिक और इंडियन ओशियन इनके बीच में एक कनेक्शन है, राइट, जो कि इंडियन मानसून, मानसून को मॉड्यूलेट यानी कि इसका नियंत्रित करने में बताया जा रहा है, यानी कि इंडियन मानसून को आर्कटिक के अंदर कोई भी चेंज आते हैं तो इंडियन मानसून पे भी हम लोग को चेंजेस देखने को मिलते हैं। तो ये कनेक्शन भी यहां पर बताया गया। तो देखो इंडियन मानसून फिर से आ गया, हमने अभी समझा भी इंडियन मानसून के बारे में, और, और भी कुछ फैक्ट जो है वो इंडियन मानसून से रिलेटेड आप जो है वो नोट डाउन करके रखो, जो भी आपको फैक्ट मिल रहा है, आप जनरल स्टडीज में इंडियन मानसून के बारे में पढ़ रहे हो, राइट, तो उसके फैक्ट वगैरह लिखते चलो, राइट। और इससे मदद मिलेगी बहुत बेहतर तरीके से समझने में पूरी फिजिकल प्रोसेस को, राइट। जो आर्कटिक सी जो मेल्ट हो रही है तो उसका इंपैक्ट हमारे इंडियन मानसून के ऊपर क्या पड़ने वाला है उसको समझने में बहुत ज्यादा मदद मिलेगी। और इंडिया और आर्कटिक क्षेत्र की बात करें गाइस तो 2013 से ही इंडिया एक ऑब्जर्वर स्टेट स्टेटस के तौर पर हम लोग को देखने को मिल रहा है आर्कटिक काउंसिल में, जहां पर टोटल 12 कंट्रीज हैं, Japan, China, France, Germany, UK, Italy, Switzerland, Poland, स्पेन, नीदरलैंड, सिंगापुर और साउथ कोरिया। तो ये सब कंट्रीज हम लोग को देखने को मिल रही है, जिसमें इंडिया जो है वो एज अ ऑब्जर्वर स्टेटस के तौर पर हमें नजर आ रहा है। इंडिया जो है वो 1920 से ही इस क्षेत्र के साथ एंगेज करता आ रहा है। जब हम लोग ने देखा था कि सालवार्डी ट्रीटी साइन करी थी, राइट, 1920 में, तो उस समय से ही हम लोग जो है वो इस क्षेत्र पर, आर्टिक क्षेत्र पर जो है वो एंगेज करते हैं, यानी कि वहां से जुड़े हुए हैं, राइट। जुलाई 2008 में इंडिया ने परमानेंट रिसर्च स्टेशन जो है वो आर्टिक पर, जिसका नाम है हिमाद्री, पहले पूछा जा चुका है इससे रिलेटेड क्वेश्चन, ये हम लोगों ने सेटअप किया हुआ है, राइट। और ये कहां पर किया हुआ है? नॉर्वे पर हम लोगों ने किया है, वहां पर एक सालबार्ड एरिया है, राइट। और सालबार्ड एरिया और ये जो एरिया है इसका नाम है N Y A L E S U N D, Alesund, Ny Alesund, right. और हमने डेवलप भी किया है एक मल्टी सेंसर ऑब्जर्वेटरी को, मूर्ड ऑब्जर्वेटरी को, जिसे इंडिया आर्क का नाम दिया हुआ है। और ये जुलाई 2014 से हमें देखने को मिल रही है। हमने इसे कॉन्ग्स जॉर्डन जॉर्ड पर जो है वो स्थित किया है, यानी कि उसको वहां पर सेटअप किया है मल्टी सेंसर को, राइट। और जो रिसर्च हमारी आर्टिक क्षेत्र पर हम लोग को देखने को मिल रही है, तो वो जो हम लोग कंडक्ट करते हैं उसे प्रमोट करता है national centre for polar and ocean research, जो गोवा में हमें देखने को मिलता है, जो कि मिनिस्ट्री ऑफ अर्थ साइंस के अंडर आता है। फर्दर इंडिया का क्या कंट्रीब्यूशन हम लोग को देखने को मिलता है, तो इंडिया ने प्लान्स शेयर किए हुए हैं कि कैसे आर्टिक क्षेत्र में स्पेशली जो ऑब्जर्व ऑब्जर्विंग जो सिस्टम्स हैं, राइट, यानी कि जो ऑब्जर्व करेंगे पूरा आर्टिक क्षेत्र में क्या चेंजेस आ रहे हैं, तो उसके लिए हमने कंट्रीब्यूट किया हुआ है। इन सीटू और रिमोट सेंसिंग के, के थ्रू हम लोगों ने कंट्रीब्यूशन अपना दिया हुआ है। और इस क्षेत्र पर गाइस लंबे समय तक मॉनिटरिंग कर सकें उस पर भी जो हम लोग जो है वो काम कर रहे हैं, राइट। और हम लोगों ने NISAR NASA ISRO synthetic aperture radar satellite mission launch करने के लिए हम तैयारी कर रहे हैं, जिसे हम लोग यूनाइटेड स्टेट्स के साथ कोलैबोरेट करके तैयारी कर रहे हैं, जिसका मेन एम ये है कि पूरे दुनिया भर में मेजरमेंट हम लोग को करना है कि किस प्रकार से चेंजेस लैंड सरफेस का हम लोग को देखने को मिल रहा है। तो ये एडवांस रडार इमेजिंग के थ्रू ये चीज की जा रही है, यानी कि पूरे एरिया का जो है वो कि क्या चेंजेस पूरे एरिया में रियल टाइम चेंजेस किस प्रकार के हो रहे हैं, तो उसकी जानकारी जो है वो इस सैटेलाइट मिशन के थ्रू मिलेगी। इवन इंडिया ने जो है वो अपना जो कंट्रीब्यूशन दिया है वो सस्टेन्ड आर्टिक ऑब्जर्वेशनल नेटवर्क के लिए भी दिया है, जिस पर काम जारी है, राइट। तो ये वाली चीज भी आप लोग को थोड़ी सी आइडिया होना चाहिए। अब देखो भैया, कोविड जिनको हुआ है उसके बाद उनमें समस्या आ रही है ब्लैक फंगस की। तो ये क्या है भाई ब्लैक फंगस, इसको समझते हैं। तो ये एक काफी रेयर डिजीज है और नई डिजीज है, हालांकि कोविड से पहले भी ये हुआ करती थी ब्लैक फंगस, बट कोविड जिन पेशेंट को हुआ है तो उन पेशेंट्स में, यानी जो ठीक हो गए कोविड से, तो उनमें ब्लैक फंगस का खतरा आज की डेट में बहुत ज्यादा नजर आ रहा है, राइट। और काफी तेजी से ये इन्फेक्शन जो है वो बढ़ता हुआ नजर आ रहा है, राइट। ये बीमारी जो है वो डिटेक्ट हुई थी कोविड पेशेंट्स में, फ्रीक्वेंटली डिटेक्ट हुई जिनको कोविड हुआ था, उसके बाद फिर इन्हें ये बीमारी हो गई ब्लैक फंगस की। इस डिजीज के बारे में बात करें तो काफी रेयर डिजीज है ये, और सीरियस फंगल इन्फेक्शन हमें देखने को मिलता है। आपने कुछ फोटोज देखी हुई आंखों की, आंख सूज जाती है लोगों की। इसे म्यूकोर माइकोसिस जो है वो कहा जाता है, म्यूकोर माइकोसिस याद रखिएगा नाम। ये डिसीज जो है वो स्किन स्किन को जो है वो खराब करती है, स्किन में देखने को मिल जाती है, रैशेस कभी आ जाते हैं, इवन लंग्स को इफेक्ट कर देती है और ब्रेन को भी तक इफेक्ट कर देती है। और ये बेसिकली कुछ हम लोग को देखने को मिलता है कि ब्लैक फंगस बीमारी जो है, जो हम लोग को Environment में मौजूद जो म्यूकोर माइसिट्स जो देखने को मिलता है, म्यूकोर माइसिट्स, इसके रूप में जाने वाली जो है ये मोल्ड्स, जो फुफंद जिसको हम लोग बोलते हैं, राइट, जिसे फंगस हम लोग बोलते हैं, उसके कारण होती है ये, ठीक है। तो Environment में ये म्यूकोर माइसिटिस नाम की फुफंद मौजूद होती है, फंगस मौजूद होती है, जिसके कांटेक्ट में पेशेंट आते हैं और उनको फिर ये बीमारी होती है। और ब्लैक फंगस अभी बीमारी अभी अभी नहीं आई है, ब्लैक फंगस पहले से थी, बट कोविड के कारण ये बढ़ने लगी है, ठीक है। तो ये वाली चीज यहां पर बताई जा रही है। इसमें हम लोग को वल्नरेबिलिटी क्या देखने को मिलती है, तो मेनली अफेक्ट कर रही है उनको जिन जिनकी दवाइयां चल रही है, राइट, और एनवायरमेंटल जो पैथोजन होते हैं, यानी कि इस Environment में जो पैथोजन जितने भी हम लोग को देखने को मिलते हैं, तो उसकी एबिलिटी जिन लोगों में रिड्यूस हो रही है, यानी कि जिसपे मतलब कुल मिला के आसान भाषा में जिनका इम्यून सिस्टम काफी ज्यादा सप्रेस हो गया है, खराब हो गया है, तो वो अफेक्ट हो रहे हैं इस पर्टिकुलर बीमारी के कारण। इसमें साइनसेस या फिर लंग्स एक इंडिविजुअल के अफेक्ट होते हैं, राइट, जिस समय वो इनहेल कर लेते हैं हवा में इस फंगल को, राइट। तो ये वाली चीज हम लोग को देखने को, जैसे ही इनका जो साइनसेस है या लंग्स जैसे ही अफेक्ट होते हैं तो फिर ये इनहेल कर लेते हैं फंगल को और फिर अंदर जो है वो बॉडी के अंदर फंगस इन्फेक्शन हो जाता है। वार्निंग साइन में हम लोग को देखने को मिलता है पेन होता है, आंखों के आसपास जो है वो लाल हम लोग को देखने को मिलने लगता है, लाल लाल होने लगती है, नाक थोड़ी लाल लाल होने लगती है, फीवर आने लगता है, हेडेक हो सकता है, खांसी हो सकती है, सांस लेने में परेशानी, ब्लड वॉमिट भी हो सकती है और इवन मेंटल स्टेटस में परेशानी होने लग सकती है। मतलब कि सामने वाला व्यक्ति जो है वो चीज़ों को भूल रहा है बार बार, राइट, एक एक जगह कॉन्सेंट्रेट नहीं कर पा रहा, वो मतलब इस प्रकार की चीज़ें होने लगती हैं। ट्रीटमेंट की बात करें गाइस तो एंटी फंगल ट्रीटमेंट इसका हम लोग को देखने को मिलता है, राइट, और केसेस में जो है वो सर्जरी की भी रिक्वायरमेंट हो जाती है। तो ये वाली चीज़ यहाँ पर बताई जा रही है। डायबिटीज को कंट्रोल करना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। स्टीरॉइड का यूज जो है उसको रिड्यूस करना रहता है, जैसे कि काफ़ी सारे पेशेंट स्टीरॉइड का उपयोग करते हैं, राइट, पेन वगैरह को मैनेज करने के लिए। इवन उनको जो कुछ दवाइयाँ जो होती हैं, मतलब एन एस ए I D की, यानी कि इम्यूनो मॉड्यूलेटिंग की जो दवाइयाँ हम लोग को देखने को मिलती है, उसको भी डिसकंटिन्यू करना पड़ सकता है। इसको प्रिवेंट कैसे किया जा सकता है? मास्क लगाएं, जिस भी पर्टिकुलर डस्टी जगह पे जाएं, कंस्ट्रक्शन साइट में जाएं, वहां पर मास्क लगाना जरूरी है। शूज पहने, राइट, लॉन्ग ट्राउजर पहने, लॉन्ग स्लीव शर्ट्स पहने, राइट, ग्लव्स पहने गार्डनिंग करते समय, पर्सनल हाइजीन मेंटेन करें, राइट, स्क्रब बाथ जो है के थ्रू, यानी कि नहाए वगैरह ना, अच्छी तरह से नहाना है, राइट, तो ये वाली चीज़ घिस घिस के नहाना है, तो ये वाली चीज़ यहाँ पर बताई गई। अब बात करेंगे यूनिक डिसेबिलिटी आईडी के बारे में, आइडेंटिफिकेशन के बारे में, यूनिक डिसेबिलिटी आइडेंटिफिकेशन के बारे में, ठीक है। यूनिक डिसेबिलिटी आईडी जो है, तो ministry of social justice and empowerment ने इशू करी है एक नोटिफिकेशन जिसमें मैंडेटरी कर दिया है सभी स्टेट्स और यूटी के लिए कि जब भी भी उन्हें मतलब डिसेबिलिटी का सर्टिफिकेट देना होगा तो वो ऑनलाइन मोड के थ्रू ही सिर्फ दिया जाएगा और सिर्फ और सिर्फ यूडीआईडी पोर्टल का उपयोग करते हुए। तो ये वाली चीज इन्होंने बताई और 1 जून से ये चीज मैंडेटरी करने की बात करी है। तो यूडीआईडी पोर्टल है क्या, इस चीज को हम लोग समझते हैं। तो ये प्रोजेक्ट जो है वो इंप्लीमेंट किया गया है। ये बताया गया कि नेशनल डेटाबेस क्रिएट किया जा रहा है पीडब्ल्यूडीज के लिए, पर्सन विद डिसेबिलिटीज के लिए, यानी कि जो दिव्यांगजन जो लोग हैं तो उनका एक नेशनल डेटा क्रिएट करने को लेकर ये पोर्टल हम लोग को देखने को मिल रहा है। इसमें जिन लोगों के पास इस प्रकार के जो कार्ड जो प्रोवाइड किए जाते हैं, राइट, जिसमें उनको थोड़ा सा बेनिफिट वगैरह मिल जाता है डिसेबिलिटी कार्ड के थ्रू, राइट, तो वो ऑनलाइन पोर्टल के थ्रू ही प्रोवाइड किए जाएंगे। ये वाली चीज यहाँ पर बताई जा रही है। ये प्रोजेक्ट जो है वो ना ही सिर्फ इंकरेज करेगा ट्रांसपेरेंसी को, एफिशिएंसी को, बल्कि गवर्नमेंट के बेनिफिट्स आसानी से लोगों तक मिल सके, स्पेशली पर्सन विद डिसेबिलिटीज को मिल सके और यूनिफॉर्मिटी इंश्योर रहे। तो ये सब चीजें में ये प्रोजेक्ट फायदेमंद हम लोग को देखने को मिल रहा है। ये प्रोजेक्ट जो है वो मदद करेगा कि ट्रैक करने में फिजिकल और फाइनेंशियल प्रोग्रेस को बेनिफिशियरीज की, राइट, सभी लेवल पर, इंप्लीमेंटेशन के विलेज लेवल पर, ब्लॉक लेवल पर, डिस्ट्रिक्ट लेवल पर, स्टेट लेवल पर, नेशनल लेवल पर, कि किस प्रकार से पीडब्ल्यूडी पर्सन विद डिसेबिलिटी जो है वो किस प्रकार से आगे बढ़ रहे हैं, क्या प्रोग्रेस उनकी है, राइट, तो उसको ट्रैक करने में भी मदद करेगा। अब आपको थोड़ा सा बता दूं मैं इस कानून के बारे में भी, right of person with disability act 2016 के बारे में भी। तो ये कानून जो था इसने रिप्लेस किया था 1995 के कानून को, person with disabilities equal opportunities protection of rights and full participation act को, तो इसको रिप्लेस किया था। और बताया गया था कि जितनी भी डिसेबिलिटी है उनको डिफाइन किया जाएगा इवॉल्विंग और डायनेमिक कंसेप्ट के आधार पर। इसमें कहा था कि जितनी भी डिसेबिलिटीज थी उसको 7 से बढ़ाकर 21 कर दिया गया था कि 21 डिसेबिलिटी जो है वो इसमें शामिल की गई, यानी कि जो भी लोग इन 21 डिसेबिलिटी से पीड़ित हैं उनको सर्टिफिकेट प्रोवाइड किया जाएगा। इसमें रिजर्वेशन भी बढ़ा दिया गया, राइट, तो जो भी लोग सफर कर रहे हैं डिसेबिलिटी से 3% से रिजर्वेशन 4% कर दिया गया गवर्नमेंट जॉब्स में, और 3% से 5% कर दिया हायर एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन में। तो ये वाली चीज यहाँ पर बताई गई। इस कानून जो था ये United Nation convention on rights of person with disability इसी की लाइन पर जो है वो तैयार किया गया था, जिसकी इंडिया सिग्नेटरी है, राइट। तो यानी कि इस यूनाइटेड नेशन कन्वेंशन की, इस यूनाइटेड नेशन एग्रीमेंट की इंडिया सिग्नेटरी है, और इस कन्वेंशन के अकॉर्डिंग ये कानून बनाना और पीडब्ल्यूडी पर्सन विद डिसेबिलिटी जो है उनको वेरियस बेनिफिट प्रोवाइड कराना इंडिया के लिए मैंडेटरी था। तो इसलिए इंडिया ने ये कानून बनाकर वो चीज करी, यानी कि इंटरनेशनल कन्वेंशन का भी पालन किया। और दूसरे प्रोग्राम्स और इनिशिएटिव हम लोग को डिसेबल्ड पर्सन के लिए जो देखने को मिलते हैं वो क्या है, तो एक्सेसिबल इंडिया कैंपेन, जिसके थ्रू पीडब्ल्यूडीज के लिए एक अच्छा Environment बनाना, यानी कि जहां पर भी पब्लिक प्लेस जहां पर भी है तो वहां पर पर्सन विद डिसेबिलिटी जो है, दिव्यांगजन जो पर्सन है, तो उनको बेनिफिट्स प्रोवाइड कराने, यानी कि उनके लिए पूरी व्यवस्था होनी चाहिए। दीनदयाल डिसेबल्ड रिहैबिलिटेशन स्कीम एक हम लोग को देखने को मिलती है, जिसमें फाइनेंशियल असिस्टेंस प्रोवाइड किया जाता है एनजीओ को, जिसके थ्रू एनजीओ जो है वो वेरियस सर्विस प्रोवाइड करा सके पीडब्ल्यूडीज के लिए, राइट। इसके अलावा एक और हम लोग को चीज देखने को मिलती है, assistance to disability person for purchase fitting of aid and appliances, यानी कि आपको पता होगा दिव्यांगजन जो पर्सन होते हैं उनको जैसे कि जो लोग चल नहीं पा रहे थे उनको व्हील चेयर प्रोवाइड करा दी, राइट। और और भी काफी सारी चीजें होती हैं, राइट। जैसे कि जिन लोग को सुनाई नहीं दे रहा तो उनको ये प्रोवाइड करा दिया, क्या बोलते हैं, हियरिंग मशीन। तो इस प्रकार इसका मेन एम ये है कि जितने भी डिसेबल्ड पर्सन है तो उनको जो जो भी इक्विपमेंट्स की आवश्यकता होती है, फिटिंग की, अप्लायंसेस की आवश्यकता होती है, वो उनको प्रोवाइड कराएं, right. Suitable, durable, scientific, manufactured, modern, standard, इस प्रकार की सहायता जो है वो अप्लायंसेस की उन तक पहुंचाई जाए। और national fellowship for student with disability, इसका मेन एम यह है कि अपॉर्चुनिटी प्रोवाइड कराना स्टूडेंट्स को, जो डिसेबल्ड स्टूडेंट्स हैं, कि वो हायर एजुकेशन परस्यू कर सकें, हायर एजुकेशन में दाखिला ले सकें, राइट। तो ये वाली चीज यहाँ पर बताई गई। तो ये था पूरा ओवरऑल टॉपिक। अब पेपर थ्री के टॉपिक्स की तरफ आगे बढ़ रहे हैं। हम लोग डिस्कस करेंगे शुवुया डेजर्टी के बारे में। शुवुया डेजर्टी, देखो ये इस प्रकार की प्रजाति है। तो देखो ये छोटी सी पक्षी डायनासोर, डायनासोर जैसा दिखने वाली, राइट। नॉक्टर्नल, नॉक्टर्नल मतलब निशाचर, मतलब रात में जो है वो शिकार करने वाला, जो, और ये रात में घूमने वाले जो जानवर होते हैं, जैसे कि चिमगादड़ हो गया, राइट, ये उल्लू हो गया, तो ये रात में घूमते हैं, है ना। तो ये उस प्रकार की स्पीसीज थी बर्ड की, जो कि सत्तर मिलियन साल पहले रहा करती थी। और तीतर पक्षी के आकार की है ये, दो पैरों वाला क्रेटेशियस काल में पाया जाने वाला डायनासोर था। दो पैरों वाला क्रेटेशियस काल में पाया जाने वाला डायनासोर, और इसका वजन एक छोटी घरेलू बिल्ली के बराबर होता था। बहुत ही मतलब कम वेट का ये हुआ करता था। और जीवित रहने के लिए रात में शिकार करता था, नाइट विजन इसका बहुत अच्छा था, राइट। हियरिंग इसकी काफी अच्छी थी, सुनाई इसको काफी अच्छा देता था, शिकार करने के लिए इसका ये उपयोग करता था अपने नाइट विजन का और वो करने का, शिकार करने के लिए, सुनने का। और जैसे डायनासोर में हम लोग को देखने को मिलता है कि बहुत ही मजबूत जबड़े होते हैं, राइट, स्ट्रॉन्ग जॉज होते हैं, नुकीले दांत होते हैं, शार्प टीथ होती है, जो कि ज्यादातर हम लोग को कार्निवोरस में, मांसाहारी डायनासोर में देखने को मिलते थे, वो इसमें नहीं थे, राइट, इसमें वो लैक करते थे। ये एक पक्षी की तरह ही हम लोग को देखने को मिलती थी कि इसकी विशेष रूप से पक्षी की तरह हल्की खोपड़ी थी, राइट, लाइटेड बिल्ड स्कल इसका हम लोग को देखने को मिलता था, और चावल के दाने जैसे छोटे छोटे इसके दांत थे, राइट, इस पक्षी के। तो ये चीज आपको थोड़ी सी ध्यान में रखनी है। शुवुया डेजर्टी अगर क्वेश्चन आ जाए ये क्या है, तो आपको ध्यान में रखना ये पक्षी है जो कि सत्तर मिलियन साल पहले हुआ करती थी इस धरती पर। अब बताया जा रहा है कि चाइन, चाइना के रॉकेट का मलबा इंडियन ओशियन पर मालदीव्स के पास गिरा है अभी रिसेंटली, तो इस पर हम लोग को न्यूज देखने को मिल रही है। चीनी रॉकेट लॉन्ग मार्च रॉकेट जो है चाइना का, इसका लास्ट फेज अंतिम चरण का मलबा जो है वो मालदीव्स के पश्चिम में, मालदीव्स के वेस्ट में इंडियन ओशियन में गिरा है। पिछले महीने इस रॉकेट से चीन द्वारा अपने निर्माणाधीन अंतरिक्ष स्टेशन के प्रमुख घटक अंतरिक्ष में भेजे गए थे। तो देखो अंडर कंस्ट्रक्शन स्पेस स्टेशन है, आपको पता होगा कि मैंने आपको पढ़ाया भी है कि चाइना अपना खुद का स्पेस स्टेशन जो है वो तैयार कर रहा है। तो उस स्पेस स्टेशन को तैयार करने के लिए पिछले महीने इसने कुछ कंपोनेंट जो है वो स्पेस में भेजे थे इस रॉकेट के जरिए।
तो और अब ये रॉकेट का मलबा जो है वो नीचे गिरा है। Long March five B Y two rocket जो है, जो कि तिनाही और हेवनली हार्मनी मॉड्यूल जो है वो कैरी करके ले जा रहा था, जो कि पहले तीन कंपोनेंट्स हैं चाइना के स्पेस स्टेशन को कंस्ट्रक्ट करने के लिए, राइट। और अगले साल तक बताया जा रहा है, अगले साल के एंड तक चाइना का ये स्पेस स्टेशन बन जाएगा, तैयार हो। जैसे इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन है वैसे ही चाइना अपना खुद का स्पेस स्टेशन बना रहा है। तिनाही के बारे में मेरे ख्याल से मैंने आपको पिछले महीने ही पढ़ाया हुआ है, या फिर मेरे ख्याल से अभी दस दिन पहले ही मुश्किल से पढ़ा होगा अपन ने तियानहे के बारे में, ठीक है। तो ये क्या करेगा गाइस, तो ये बेसिकली स्पेस स्टेशन को मैनेज करेगा, कंट्रोल करेगा, और इसे तियानगोंग जो है वो कहा जा रहा है, या फिर हेवनली पैलेस इसको नाम जो है वो दिया गया है, हेवनली पैलेस, राइट, एक बहुत बड़ा पैलेस स्पेस स्टेशन पर। और तियानगोंग अंतर्राष्ट्रीय अंतरिक्ष स्टेशन, इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन के बाद दूसरा स्पेस स्टेशन होने वाला है। इसे 10 साल के जीवन काल हेतु डिजाइन किया गया है, 10 इयर्स का इसका लाइफ स्पैन होगा। हालांकि 15 साल या वर्ष 2037 तक काम करने में ये सक्षम है। और इससे जुड़े जो चिंताएं हैं, जो मुद्दे हम लोग को देखने को मिल रहे हैं वो ये हैं कि इस रॉकेट की री एंट्री जो है, यानी कि इस रॉकेट जो है जो री एंटर किया है दोबारा से हमारे Environment में, यानी कि वापस आया है ये, तो इसको एस्ट्रोफिजिसिस्ट ने डिस्क्राइब किया है कि चौथा सबसे बड़ा अनकंट्रोल्ड री एंट्री है अभी तक हिस्ट्री में, यानी कि जो ये गिरा है वो सबसे बड़ी अनकंट्रोल्ड री एंट्री बताई जा रही है, जिसने चिंता को उठा दिया है, कंसर्न को रेज कर दिया है अभी कुछ रिसेंट दिनों में कि इसका डैमेज जो होगा धरती पर गिरने पर बहुत ही बुरा होगा। तो ये वाली बात यहां पर बताई जा रही है, राइट। इसको क्रिटिसाइज भी किया गया है National Aeronautics and Space Administration NASA के द्वारा यूनाइटेड स्टेट्स में कि ये जो गिरा है ये इसके लिए रिस्पॉन्सिबल जो होगा वो चाइना होगा। तो ये वाली चीज इन्होंने बताई है। और गिरने का कारण भी ये बताया कि ये सब स्टैंडर्ड इसमें इक्विपमेंट्स जो है वो लगाए गए थे, यानी कि ठीक इक्विपमेंट्स इसमें नहीं लगाए गए थे। और कुछ रिसर्चर्स ने ये भी कहा है कि इस डेब्रिस से ह्यूमन को भी नुकसान पहुंचेगा, क्योंकि एटमॉस्फेयर पे आकर जब ये जला बर्न हुआ तो इससे रिलीज हुई जो कुछ गैसेज हैं जो कि ह्यूमन को नुकसान पहुंचा सकती हैं। तो ये वाली चीज भी यहाँ पर बताई गई है। तो आज की रेट में क्या करने की आवश्यकता है गाइस, तो स्पेस फेयरिंग नेशन, मतलब कि जो भी कंट्रीज होती हैं जो कि स्पेस पर अपने रॉकेट्स वगैरह को, अपने स्पेसक्राफ्ट को जो है वो भेजती रहती हैं, तो इन्होंने इन कंट्रीज को जो है वो रिस्क को मिनिमाइज करना होगा कि जब भी भी री एंट्री करें इनके स्पेस के ऑब्जेक्ट, यानी कि दोबारा से इनके स्पेस के ऑब्जेक्ट जब धरती के एटमॉस्फेयर पर आए तो इस प्रकार की, की, की हानि जो है वो नहीं होनी चाहिए, राइट। और मैक्सिमम ट्रांसपेरेंसी रखना चाहिए इनके ऑपरेशंस की, कि जो भी ऑपरेशंस कर रहे हैं हर एक डिटेल जो है वो उसकी रखनी चाहिए, यानी कि उसका डेटा जो है वो वेरियस इंटरनेशनल एजेंसी है उसको शेयर करना चाहिए, जिससे कि पता तो लगे कि ये किस प्रकार के ऑपरेशन में इन्वॉल्व है, कहीं उस ऑपरेशन से स्पेस के Environment को तो नुकसान नहीं पहुंच रहा है, धरती के जो एटमॉस्फेयर उसको तो नुकसान नहीं पहुंच रहा है, तो इस चीज का आकलन कर सके साइंटिस्ट रिसर्चर। अब गाइस डिस्कस करेंगे रेगुलेशंस रिव्यू अथॉरिटी 2.0 के बारे में। वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक है ये।
तो बताया जा रहा है कि रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने अभी रिसेंटली एक एडवाइजरी ग्रुप बनाया है सेकेंड रेगुलेशंस रिव्यू अथॉरिटी को असिस्ट करने के लिए, उसकी हेल्प करने के लिए। आपको बता दें रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने रेगुलेशन रिव्यू अथॉरिटी 2.0 को सेटअप किया था इनिशियली एक साल के पीरियड के लिए, इसे फर्स्ट मई 2021 को सेटअप किया गया है। तो जितने भी रेगुलेशंस जो होते हैं उनको मॉनिटर करेगी, ये चेक करेगी, रिव्यू करेगी जितने भी रेगुलेशंस आते हैं, और जितने भी कंप्लायंस का बर्डन होता है रेगुलेटेड कंपनीज के ऊपर, उस बर्डन को रिव्यू, अ, रिड्यूस किया जाएगा। मतलब कि कंप्लायंस का बर्डन का मतलब होता है, जैसे कि आपको पता होगा कि समय-समय पर कंपनीज वगैरह जो होती हैं, एंटिटीज वगैरह जो होती हैं, उनको रिटर्न्स फाइल करने होते हैं, राइट। वेरियस चीज़ों के, अ, उनको, अ, रिप्लाई जो है वो करना पड़ता है, जो भी नोटिफिकेशंस वगैरह जो जारी होता है कंपनी को लेकर, तो उनको वेरियस डॉक्यूमेंट्स वगैरह जो है वो प्रोवाइड कराने होते हैं। तो उस एडमिनिस्ट्रेटिव चीज़ को, यानी कि कॉर्पोरेट के एडमिनिस्ट्रेशन को रिड्यूस करने के लिए, राइट, कि एडमिनिस्ट्रेटिव जो बर्डन जो रहता है उसको रिड्यूस करने के लिए भी ये काम करेगी, राइट, रेगुलेशन रिव्यू अथॉरिटी 2.0। अब आगे की थोड़ी सी बात करें हम लोग इसके बैकग्राउंड की, जैसे कि 1999 में रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने सेटअप किया था रेगुलेशन रिव्यू अथॉरिटी को। जितने भी रेगुलेशंस होते हैं, सर्कुलर्स होते हैं, रिपोर्टिंग सिस्टम्स हम लोग को देखने को मिलते हैं, जो कि पब्लिक बैंक्स और फाइनेंशियल इंस्टीट्यू-, अ, फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन के फीडबैक पर आधारित होते हैं, राइट, तो उनको रिव्यू करने की ये अथॉरिटी थी, ठीक है, रेगुलेशंस रिव्यू अथॉरिटी। 2.0 की बात करें गाइस, तो ये मेनली फोकस कर रही है कंप्लायंस को रिड्यूस करने के ऊपर, कंप्लायंस बर्डन को रिड्यूस करने के ऊपर बेसिकली, राइट। कैसे रिड्यूस करेगी? प्रोसीजर्स को सिंप्लीफाई करेगी। वही चीज मैंने आपको बताई ना कि कई बार कुछ डॉक्यूमेंट्स वगैरह जो है वो मिनिस्ट्री ऑफ कॉर्पोरेट अफेयर्स को और वेरियस मिनिस्ट्री को, कंपनीज को देना पड़ता है, तो उसको रिड्यूस किया जाएगा। और चीजें जो है यानी कि रिपोर्टिंग रिक्वायरमेंट को रिड्यूस किया जाएगा, जैसे मैंने आपको बताया। जैसे कई बार क्या होता है कि मल्टीपल डुप्लीकेशंस आती है, तो उसके कारण कंपनी जो होती है उसके ऊपर बर्डन जो है वो क्रिएट हो जाता है इन सब डॉक्यूमेंट को फॉरवर्ड करने का, तो उसको आसान बनाया जाएगा। और अगर पॉसिबल जितना भी हो सके कुछ रिपोर्टिंग की रिक्वायरमेंट्स को भी रिड्यूस कर दिया जाएगा, जिनकी अननेसेसरली जिनको देना पड़ता है उसकी ज्यादा आवश्यकता नहीं होती है, राइट। <clears throat> ये फीडबैक भी लेगी कंपनीज वगैरह से कि बताओ यार कि मतलब, अ, क्या-क्या चीज़ें आपको प्रॉब्लम, आप क्या-क्या फेस कर रहे हो, किस प्रकार से काम करना चाहिए। फिर वो चीज़ रिव्यू करने के बाद जो है फिर देखेगी कि नेसेसरी कौन से डॉक्यूमेंट्स हैं कौन से नहीं है, तो उसके आधार पर ये बाइफर्केट करेगी चीज़ों को, राइट। मतलब कि, अ, स-, वो करेगी, अ, अ, मतलब कि कैटेगराइज कर देगी, राइट। तो ये वाली चीज़ इसकी हम लोग को देखने को मिलती है। इसके अलावा ये कंपनीज को रेगुलेट करेगी, इसमें कमर्शियल बैंक्स होंगे, किस प्रकार की कंपनीज होगी, जैसे कि कमर्शियल बैंक हो गया, अर्बन कोऑपरेटिव बैंक हो गया, नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल कंपनीज हो गई, तो ये इन सब चीज़ों को जो है ये रेगुलेट करने का काम करेगी। और रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया की बात करेंगे, इस थोड़ी सी इंपॉर्टेंट फैक्ट इसके बारे में देखें तो ये 1935 में स्टैब्लिश हुई थी, इसके बारे में आपको पता होना चाहिए। Reserve bank of India act 1934 के तहत इसको स्टैब्लिश किया गया था। और ओरिजिनली प्राइवेट ओन थी ये, मतलब कि रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया जो थी वो ओरिजिनल तौर पर एक प्राइवेट कंपनी थी, फिर 1949 में इसको नेशनलाइज कर दिया गया था। ये वाला भी पॉइंट एक अच्छे से ध्यान में रखिएगा, राइट। और रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया पूरी तरह से गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की हम लोग को देखने को मिलती है।
तो आरबीआई के मेन फंक्शंस हम लोग को क्या देखने को मिलते हैं? तो मॉनेटरी अथॉरिटी हम लोग को देखने को मिलती है, बनाती है, इंप्लीमेंट करती है, मॉनिटर करती है मॉनेटरी पॉलिसीज को। इसके रिसेंट इनिशिएटिव में हम लोग को गवर्नमेंट सिक्योरिटी एक्विजिशन प्रोग्राम देखने को मिला था, जिसके बारे में कल के ही लेक्चर में मैंने आप लोग को पढ़ाया था, याद आ रहा है? इसके अलावा फाइनेंशियल सिस्टम की ये रेगुलेटर है, रेगुलेट करती है पूरे फाइनेंशियल सिस्टम को, सुपरवाइज करती है, मॉनिटर करती है, देखती है कि कहीं कोई घोटाला तो नहीं हो रहा, किसी प्रकार की बैंकिंग सिस्टम में कोई प्रॉब्लम्स तो नहीं जा रही, राइट। तो इवन ये कुछ गाइडलाइंस वगैरह, पैरामीटर्स वगैरह, बैंक किस प्रकार से ऑपरेट करेगी, बैंकिंग ऑपरेशन किस प्रकार से होगा हमारी कंट्री के बैंकिंग और फाइनेंशियल सिस्टम जो काम करते हैं, राइट, जिसके तहत, तो उसके अकॉर्डिंग बैंक को कैसे ऑपरेट करना है उसकी जानकारी देती है, उसकी गाइडलाइन वगैरह जारी करती है। ये फॉरेन एक्सचेंज की मैनेजर है, ये मैनेज करती है फॉरेन एक्सचेंज मैनेजमेंट एक्ट 1999 के तहत फॉरेन एक्सचेंज को मैनेज करती है। करेंसी को इशू करती है, नोट छापने वाला काम आरबीआई का हम लोग को देखने को मिलता है, इशू करती है, एक्सचेंज करती है, इवन डिस्ट्रॉय भी करती है करेंसी को और कॉइन्स को जो कि सर्कुलेशन के लिए फिट नहीं होते हैं, राइट। इसके अलावा इसका डेवलपमेंटल रोल भी हम लोग को देखने को मिलता है। काफी सारे इसके ऐसे फंक्शंस हैं जो कि नेशनल ऑब्जेक्टिव को सपोर्ट करने के लिए हम लोग को देखने को मिलता है। जैसे कि बैंक को भी जो गाइडलाइन ये जारी करती है, तो बैंक को बोलती है कि आपको लोन्स जो है प्रायोरिटी सेक्टर में देना होगा। प्रायोरिटी सेक्टर का कंट्री के लिए क्या है, जैसे कि किसानों का उद्धार हो, गरीबी खत्म हो, एजुकेशन जो है वो अच्छी हो, तो ये क्वालिटेटिव टूल इसका हम लोग को देखने को मिलता है, राइट। बैंकिंग सिस्टम के अंदर जो आरबीआई बोलती है बैंक को समय समय पर इसको चेंज भी करती है। इसके अलावा रेगुलेट करती है, सुपरवाइज करती है पेमेंट्स और सेटलमेंट सिस्टम को, इंट्रोड्यूस करती है, अपग्रेड करती है सेफ और efficient mode of payment system को। जैसे कि आज की डेट में हम लोग डिजिटलाइजेशन देख रहे हैं, इंटरनेट बैंकिंग हम लोग को देखने को मिल रहा है, यूपीआई हम लोग को देखने को मिल रहा है, तो बिना आरबीआई के अप्रूवल के ये सब नहीं हो पाता है, राइट। तो आरबीआई अप्रूव करती है, राइट। तो ये सब चीजें हम लोग को देखने को मिलती है जिससे कि लोगों को फायदा मिलता है। इसके रिसेंट रिसेंट इनिशिएटिव के तौर पर हम लोग जैसे कि अगर बात करें डिजिटल पेमेंट इंडेक्स की, पेमेंट इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट फंड की, तो ये इसके रिसेंट इनिशिएटिव है। एनपीसीआई जिसके बारे में कुछ दिनों पहले हमने डिस्कस किया था, तो एनपीसीआई एक अम्ब्रेला ऑर्गेनाइजेशन है जो कि रिटेल पेमेंट और सेटलमेंट सिस्टम जो हमारी कंट्री के अंदर है उसको ऑपरेट करता है। ये एस्टैब्लिश किया गया था रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के द्वारा, इंडिया बैंक एसोसिएशन के द्वारा। एनपीसीआई का काम क्या होता है, तो एक बेहतर पेमेंट और सेटलमेंट इंफ्रास्ट्रक्चर हमारी इंडिया के अंदर हो, और ये payments and settlement system act 2007 के प्रोविजन के अंडर काम करता है। और इसके रिलेटेड फंक्शंस हमको आरबीआई की क्या देखने को मिलते हैं, तो ये सरकार का बैंक है आरबीआई, ये बेसिकली मर्चेंट बैंकिंग फंक्शंस को परफॉर्म करता है, केंद्र और राज्य के लिए, केंद्र और राज्य सरकारों के लिए वाणिज्य बैंक के रूप में कार्य करता है, राइट। मर्चेंट बैंक के तौर पर काम करता है, राइट। जैसे कि हम लोग पब्लिक जो है बैंक के पास जाकर, कमर्शियल बैंक के पास जाकर लोन लेती है, वैसे ही सरकार को अगर लोन चाहिए होता है तो वो आरबीआई से लोन लेती है डायरेक्ट, है ना। तो ये वाली चीज हम लोग को देखने को मिलती है और उनके बैंकर के रूप में भी कार्य करता है। उसके अलावा बैंकों का बैंक है आरबीआई, आपको पता ही होगा, बैंकर्स बैंक, और ये मेंटेन करता है बैंकिंग अकाउंट्स को सभी शेड्यूल बैंक्स के। और वेज एंड मीन्स एडवांस के बारे में पहले मैंने आपको बताया हुआ है कि शॉर्ट टर्म लोन फैसिलिटी जो होती है ये, तो ये अलाउ करता है सेंटर और स्टेट को कि सेंटर और स्टेट आरबीआई से जो है वो फंड ले सकते हैं अगर उनको लगता है कि उनके जो खर्चे वगैरह जो है वो मिसमैच हो रहे हैं टेम्पररी बेसिस पर, तो शॉर्ट टर्म लोन जो है वो डायरेक्टली ले सकते हैं। तो वेज एंड एडवांस मीन्स के बारे में भी मैंने आपको पहले पढ़ाया हुआ है, काफी डिटेल में हम लोगों ने इस चीज को डिस्कस किया हुआ है। आरबीआई क्या क्या चीजें पब्लिश करती है, तो कंज्यूमर कॉन्फिडेंस सर्वे, ये चीज आप ध्यान में रखना, क्वार्टरली बेसिस पर पब्लिश करती है।
और इसके अलावा inflation expectation survey of household ये भी क्वार्टरली प्रस्तुत करती है, पब्लिश करती है। फाइनेंशियल स्टेबिलिटी रिपोर्ट ये छह महीने में प्रस्तुत करती है। मॉनेटरी पॉलिसी रिपोर्ट ये भी छह महीने में, और रिपोर्ट जो फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व के ऊपर है ये भी छह महीने पर ये रिलीज करती है, ठीक है। तो ये था आपका आज का लास्ट टॉपिक, और मैंने आपको जितने भी टॉपिक्स पढ़ाए अगर आपको अच्छे से क्लियर हुए हैं लाइक का बटन जरूर हिट कीजिएगा, नया आए हैं चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। यूपीएससी की टेस्ट सीरीज आपके लिए अवेलेबल है, सीसेट का कोर्स आपके लिए अवेलेबल है, अगर आप सीसेट के, के, सीसेट में कमजोर हैं तो इस कोर्स को ज्वाइन कर सकते हैं। एंशिएंट, Medieval और मॉडर्न इंडियन हिस्ट्री आपकी कवर करवाई जा रही है इस कोर्स के अंदर, और बाकी सोशियोलॉजी का ऑप्शनल का कोर्स है ये, और Environment स्टडीज का भी एक कोर्स मैंने शुरू कर दिया है। Environment का कोर्स मैं खुद पर्सनली जो है वो कवर करा रहा हूँ। जिन भी स्टूडेंट को उससे रिलेटेड डिटेल चाहिए नीचे डिस्क्रिप्शन पर आपको लिंक मिल जाएगी। और बाकी current affairs का एक पेड पैकेज है गाइस, मात्र हंड्रेड रुपीज पर मंथ की फीस में आपको डेली लेक्चर्स की पीडीएफ मिलती है, हैंड आउट नोट्स मिलते हैं, वीकली कंपाइलेशन दिया जाता है पीडीएफ का आपके रिवीजन के लिए, और आपको मंथली मैगजीन दी जाती है। इतना सब कुछ मात्र हंड्रेड रुपीज पर मंथ की फीस में। एक ऑफर भी है जिस ऑफर को आप ले सकते हैं, जिस ऑफर में अगर आप ट्वेल्व मंथ्स की फीस पे करते हैं, यानी कि जनवरी ट्वेंटी ट्वेंटी वन से लेकर दिसंबर ट्वेंटी ट्वेंटी वन की पूरी फीस पे करते हैं, यानी कि पूरे साल के अगर आपको चाहिए current affairs के नोट्स, हैंडआउट्स, राइट, पीडीएफ, तो आपको उसके साथ फ्री एमसीक्यू प्रोवाइड किए जाते हैं हर महीने के, और एमसीक्यू अगर आपको अलग से चाहिए तो वो फैसिलिटी भी अवेलेबल है, ठीक है। और अगर आपको पेड पैकेज लेने में कोई समस्या आती है, उससे रिलेटेड कुछ पूछना है, तो मेरा पर्सनल नंबर है नाइन सेवन वन थ्री अट्ठाईस अट्ठाईस अड़तीस two eight two eight three eight. इस नंबर पर व्हाट्सएप के थ्रू, टेलीग्राम के थ्रू या एसएमएस के थ्रू आप मुझसे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। मेरा रिप्लाई आपके पास विद इन ट्वेंटी फोर आवर्स आ जाएगा। तो चलिए अब हम लोग मिलेंगे नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए bye bye, take care, have a great day ahead, tata. Hello guys, welcome to current affairs for UPSC, PSC, IAS. Guys, अगर आप यूपीएससी सिविल सर्विसेज की तैयारी कर रहे हैं या किसी भी स्टेट सिविल सर्विसेज एग्जामिनेशन की तैयारी कर रहे हैं तो बिल्कुल सही जगह पर आप आए हैं। यहाँ पर सभी सोर्सेस से न्यूज को कवर किया जाता है, जैसे कि the Hindu, Indian Express, Times of India, Live Mint जैसे जो न्यूज़पेपर्स होते हैं उनकी न्यूज को कवर किया जाता है। पीआईबी की रिपोर्ट्स को डिस्कस करते हैं, राज्यसभा टेलीविजन में जो भी इंपॉर्टेंट डिबेट्स डिस्कशन आती हैं उनको लेक्चर के दौरान कवर किया जाता है। Even EPW, down to earth योजना जैसी जो मैगजीन्स होती हैं उनके आर्टिकल्स को भी कवर करते हैं। तो आप डेली रेगुलर अगर क्लासेस को अटेंड करेंगे, रिलीजियसली क्लासेस को फॉलो करेंगे, तो आपको हंड्रेड परसेंट गारंटी सक्सेस मिलेगी और आपका हंड्रेड परसेंट गारंटी सिलेक्शन होगा। और हंड्रेड परसेंट गारंटी सिलेक्शन का बाकायदा प्रूफ दिया जाता है, नीचे डिस्क्रिप्शन पर आपको प्रूफ्स मिल जाएंगे। आप चेक कर सकते हैं कि previous year civil services एग्जामिनेशन में हमने जो टॉपिक्स कवर कराए थे उन्हीं से रिलेटेड क्वेश्चंस बने हैं। तो फटाफट चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो। इवन हम लोग काफी सारे हाई क्वालिटी जनरल स्टडीज के कोर्सेज भी ऑफर करते हैं, तो आने वाली स्लाइड्स में आपको कोर्सेज की डिटेल्स भी मिल जाएगी और हमारे दूसरे चैनल्स की इंफॉर्मेशन भी आपको प्रोवाइड करा, करा दी जाएगी आने वाले स्लाइड्स में। और गाइज नीचे डिस्क्रिप्शन पर टेलीग्राम के चैनल की लिंक भी आपको मिल जाएगी, आप उस चैनल को भी ज्वाइन कर सकते हैं। प्लस डिस्कशन ग्रुप भी है जहां पर काफी सारे सिविल सर्विसेज के एस्पिरेंट्स मौजूद हैं जो कि डेली बेसिस पर, अ, अपने जो भी डाउट्स वगैरह जो होते हैं उनको डिस्कस करते हैं, तो आप उसको ज्वाइन कर सकते हैं। तो फुल फोकस के साथ स्टार्ट करते हैं current affairs की क्लास को। बट बिफोर that ये कुछ कोर्सेज की डिटेल्स और हमारे चैनल्स की डिटेल्स हैं। सो, चलो गाइज नाम के आगे आईएएस लगाने की तैयारी शुरू करते हैं। आज पेपर वन से रिलेटेड कोई टॉपिक नहीं आया है, डायरेक्टली पेपर टू के टॉपिक से स्टार्ट कर रहे हैं हम लोग। तो बताया जा रहा है कि पाकिस्तान की जो सरकार है वो नए नियम बना रही है एफएटीएफ की डिमांड को फुलफिल करने के लिए। एफएटीएफ का टॉपिक बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, इसके बारे में आपको अच्छी जानकारी होनी चाहिए। फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स के बारे में कई बार इस टॉपिक को मैं आप लोग को पढ़ा चुका हूं। तो आपको पता होगा गाइस कि एफएटीएफ ने पाकिस्तान को ग्रे लिस्ट में रखा है, राइट। तो एफएटीएफ के बारे में मैं आपको पहले थोड़ा आइडिया देता हूं, जानकारी देता हूं, उसके बारे में पहले हम लोग पढ़ेंगे, फिर उसके बाद फिर ये जो टॉपिक न्यूज में है उसको समझेंगे, तब जाकर और बेटर तरीके से आपको ये टॉपिक समझ में आएगा। तो ध्यान दीजिएगा, FATF financial action task force इसका पूरा नाम है। ये एक इंटर गवर्नमेंटल बॉडी है जिसको 1989 में एस्टैब्लिश किया गया था। और क्वेश्चन आता है कि एफएटीएफ किसका इनिशिएटिव है, तो आपको जी सेवन पता होना चाहिए, ग्रुप ऑफ सेवन नेशन का ये इनिशिएटिव हम लोग को देखने को मिलता है। ये एक पॉलिसी मेकिंग बॉडी है, पॉलिसी बनाती है ये, राइट, नीति निर्माणक निकाय ये हम लोग को देखने को मिलता है, पॉलिसीज बनाती है। कैसी पॉलिसीज बनाती हैं? जो वेरियस एरियाज में एक कंट्री की जो लेजिस्लेटिव है और रेगुलेटरी रिफॉर्म जो हम लोग को देखने को मिलता है, विधायी और नियामक सुधार जो है उसको करने के लिए ये वेरियस पॉलिसीज जो है वो क्रिएट करती है। देखो आसान भाषा में इसका मेन जो काम होता है ना वो ये है कि पूरे दुनिया भर में से मनी लॉन्ड्रिंग को रिड्यूस करना है, खत्म करना है, और जितनी भी टेररिस्ट फाइनेंसिंग होती है उसको खत्म करना है। तो इसके जो ये फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स के जो ऑफिशियल्स होते हैं वो निगरानी रखते हैं कंट्रीज के ऊपर, कहीं किसी कंट्री के अंदर इलीगल सोर्सेज के थ्रू पैसा तो नहीं आ रहा। देखो फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स है ये, तो फाइनेंस पर फोकस करती है, चेक करती है किसी कंट्री के अंदर इलीगल मींस से पैसा तो नहीं आ रहा, मनी लॉन्ड्रिंग के थ्रू पैसा तो नहीं आ रहा किसी कंट्री के अंदर, किसी कंट्री से पैसा जो इलीगल तरीके से आया है उसको कहीं वो कंट्री टेररिस्ट फाइनेंसिंग पर खर्चा तो नहीं कर रही, या फिर जो लीगल पैसा है उसका उपयोग टेररिस्ट फाइनेंसिंग में तो नहीं किया जा रहा। ये सब चीजें चेक की जाती हैं, इन सब चीजों के ऊपर ट्रैक रखा जाता है, राइट। एफएटीएफ का सेक्रेटेरिएट जो है वो हम लोग को organisation of economic cooperation and development के का जो हेडक्वार्टर है पेरिस में, वहीं पर ही देखने को मिलता है, राइट। इसका सेक्रेटेरिएट भी, इसके कार्य क्या है, तो इनिशियली इसको स्टैब्लिश किया गया था जांच करने के लिए और कदम उठाने के लिए कि कैसे मनी लॉन्ड्रिंग को रोका जा सकता है। मनी लॉन्ड्रिंग क्या होती है इसको मैं आपको थोड़ा समझाता हूं, थोड़ा आपको आइडिया होगा मनी लॉन्ड्रिंग के बारे में, फिर भी कुछ चीजें समझो। तो देखो, मनी लॉन्ड्रिंग के बारे में समझना आप लोग के लिए बहुत ज्यादा जरूरी है, क्योंकि जनरल स्टडीज पेपर थ्री सिक्योरिटी में और फाइनेंशियल इश्यूज जो हम लोग को देखने को मिलते हैं, तो उसमें मनी लॉन्ड्रिंग एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है, right, mains point of view से। तो देखो, जब भी, भी हम लोग मनी लॉन्ड्रिंग की बात करते हैं हमारे दिमाग में हवाला आता है, ठीक है, हवाला की बात होती है। तो मैं आपको एक एग्जाम्पल के थ्रू समझाता हूं। जैसे कि होता क्या है, इसमें ब्लैक मनी जो होता है, काला धन जो होता है, वो एक कंट्री से दूसरे कंट्री में ट्रांसफर किया जाता है। अब जिसके पास, जिस व्यक्ति के पास काला धन है, ठीक है, एक एक्स नाम का व्यक्ति है, उसके पास ब्लैक मनी है, ये व्यक्ति क्या करेगा, हवाला के एजेंट को ढूंढेगा इंडिया के अंदर, फिर हवाला का एजेंट को ये पैसे देगा, पैसे ट्रांसफर करेगा, ठीक है, बोलेगा कि यार ये मेरे पास इतने रुपए हैं, एक करोड़ रुपए, आप इसे जो है वो यूनाइटेड स्टेट्स में भेज दो डॉलर में ट्रांसफर करके, राइट, यानी कि कन्वर्ट करके आप यूनाइटेड स्टेट्स पहुंचाओ इस करेंसी को, मुझे यूनाइटेड स्टेट्स में ये करेंसी चाहिए, यानी कि ये पैसा चाहिए, ठीक है। तो हवाला का एजेंट कुछ कमीशन लेता है, कमीशन चार्ज करता है, और फिर उसके बाद ये पैसा जो है वो पहुंचा देता है यूनाइटेड स्टेट्स में, ठीक है। तो ये वाली चीज हम लोग को देखने को मिलती है। अब ये ऐसा होता क्यों, उसके आगे की प्रोसीजर भी आपको समझाऊंगा, बट पहले ये वाला कॉन्सेप्ट जानो कि क्या पैसा ये व्यक्ति जो है वो गाड़ी में बिठा कर, गाड़ी में पैसा रख के गाड़ी से जाएगा क्या यूनाइटेड स्टेट्स बच बुझा के पुलिस से, क्या ये वाया प्लेन जाएगा क्या बच बुझा के, या समुद्री रूट के थ्रू जा, जाएगा क्या बच बुझा के, राइट, जैसे जैसे करके, राइट, क्योंकि पैसा इतना सारा है, इलीगल तरीके से पैसा इसको यूनाइटेड स्टेट्स पहुंचाना है, तो क्या ये इस प्रकार से जाएगा क्या, ट्रांसपोर्टेशन मोड इनका क्या होगा? तो देखो गाइस, इनका कुछ ट्रांसपोर्टेशन मोड नहीं होता, इनका जो पूरा धंधा चलता है, बिजनेस चलता है, वो सिर्फ कॉल्स पे चलता है, कॉल पे। ये व्यक्ति जो होगा हवाला का एजेंट, वो उस एक्स नाम के व्यक्ति को जिसका काला धन है उसको बोलेगा यूनाइटेड स्टेट्स में कहां पर पहुंचाना है पैसा, तो वॉल स्ट्रीट बोल दिया उसने, जैसे कि वहां पर पहुंचा दो, वहां पर एक कार आके खड़ी होगी बीएमडब्ल्यू, वहां पर पैसा रखवा दो उस कार के अंदर, राइट। तो ये क्या करेगा, अपने यूनाइटेड स्टेट्स वाले एजेंट को कॉल करेगा, बोलेगा कि मैंने पैसे रिसीव कर लिए हैं, तुम वहां से उसको एक करोड़ रुपए वो यूएसए यूएस डॉलर में जो भी कन्वर्ट होके आ रहा है बन रहा है वो दे दो उसको। तो वहां का जो एजेंट है वो उसको तुरंत पैसे देगा। इनकी जो डील होती है ना, एक फोन कॉल पे होती है, और हिसाब किताब जो होता है इनका वो बिल्कुल इस टाइप का होता है पेपर पर। जैसे कि कल को अब यहां पर इसका एक करोड़ चला गया, अब एक करोड़ जो है वो इंडिया पे जो है वो पहुंचाना है और इसके कस्टमर को, इसके एजेंट को पहुंचाना है, तो इन लोग सिर्फ कॉल करके बात करें तो मतलब इस तरह का बार्टर सिस्टम टाइप का आप कह सकते हो। यहां से उनने काम किया इनके लिए, वो खाता खाते में लिख दिया इतने अमाउंट का काम हुआ, वहां पे वो अपनी बुक में लिख लेंगे और जैसे ही फिर उनको काम पड़ेगा तो वो उससे माइनस करते जाएंगे, जिस प्रकार की भी ये डीलिंग होगी। तो ये वाली जो डीलिंग होती है ना, ये फोन पर होती है इनकी। और आपको पता ही है ये क्रिमिनल्स लोग की और इस प्रकार के जो बात बातें जो होती है, बात का महत्व होता है, बोलते हैं ना कि बोली का महत्व है, बात का महत्व है, हमारी बात पत्थर की लकीर है, राइट, बोलते हैं कि नहीं बोलते हैं? तो ये ऐसी इनकी डीलिंग होती है। तो एक आइडिया होना चाहिए इस प्रकार का भी, कल को आईपीएस वगैरह बनोगे आप तो ये सब चीजों के बारे में तो जानकारी होनी चाहिए ना। वैसे तो आपको ट्रेन किया जाएगा नो डाउट, बट फिर भी पता होना चाहिए इन सब चीजों के बारे में कि किस प्रकार से ये फंक्शन ऑपरेट करता है। अब आप बोलोगे सर यूनाइटेड स्टेट्स में इतना पैसा ले जाके ये व्यक्ति क्या करेगा? ये क्या करेगा, यूनाइटेड स्टेट्स के अंदर शेल कंपनी खोलेगा। शेल कंपनी, शेल कंपनी कौन सी कंपनी होती है? ये कंपनी कोई एग्जैक्ट होती नहीं है, ये सिर्फ पेपर पर कंपनी होती है। मतलब ये कंपनी ऑन पेपर होती है, हुआ तो हुआ, इन लोगों ने एक बिल्डिंग या तो फिर एक किराए पर कोई प्लेस ले लिया दिखाने के लिए कि ये काम जो है वो यहाँ पर चल रहा है, वहां पर कुछ काम नहीं चल रहा होता है, पूरे को ना कोई मशीन चल रही होती है, ना कोई काम चल रहा होता है, कोई काम नहीं हो रहा, ठीक है। बट ये क्या करते हैं, ये फर्जी कंपनी को खोलकर वहां पर जो उनके पास पैसा, काला पैसा आया हुआ था, उसे अपने पास ट्रांसफर करते हैं। बिल्कुल ब्लैक मनी को ये व्हाइट मनी इस प्रकार से बना देते हैं। तो ब्लैक मनी को व्हाइट मनी बनाने का रूट भी जो होता है वो शेल कंपनीज के थ्रू होकर जाता है। तो ये सब क्या है, इलीगल तरीके हम लोग को देखने को मिलते हैं। और ये जो ब्लैक मनी जो होता है, कई बार लोग मनी लॉन्ड्रिंग के थ्रू, इसी प्रकार के हवाला सिस्टम के थ्रू ब्लैक मनी को टेररिस्ट तक भी पहुंचाते हैं, टेरर फाइनेंसिंग करने के लिए। तो इन सब एक्टिविटीज के ऊपर नजर रखने के लिए और इन सब एक्टिविटीज को रोकने के लिए जो बॉडी काम करती है वो कौन सी है? FATF, financial action task force. तो अब आपको FATF के फंक्शंस और रोल्स का आइडिया हुआ होगा कि ये क्या काम करती है। तो मनी लॉन्ड्रिंग को रोकने का इसका काम है। अक्टूबर 2001 में FATF ने अपने काम को और बढ़ा दिया था। टेरर टेररिस्ट फाइनेंसिंग को रोकने पर भी इसने काम करना शुरू कर दिया था, मनी लॉन्ड्रिंग को रोकने के अलावा 2001 से। पहले सिर्फ मनी लॉन्ड्रिंग पे काम करती थी, फिर अब टेररिस्ट फाइनेंसिंग पर भी इसने काम करना शुरू कर दिया, ट्रैक करना शुरू कर दिया कि कौन सी कंट्री के अंदर टेररिस्ट फाइनेंसिंग हो रही है। अप्रैल 2012 में इसने और प्रयास किए कि कैसे जो वेपन्स का जो प्रोलिफरेशन जो हम लोग को देखने को मिलता है, मतलब कि हथियार वगैरह जो लोग अपने पास जो है वो जमा करके रखते हैं, तो उसकी भी फाइनेंसिंग होती है, राइट। तो ये जो वेपन्स ऑफ मास डिस्ट्रक्शन जो होते हैं, यानी कि जो न्यूक्लियर वेपन्स टाइप के इस प्रकार के वेपन्स होते हैं जो बहुत बहुत ह्यूज डिस्ट्रक्शन करते हैं, और कुछ लोग जो है वो इस प्रकार के खतरनाक खतरनाक केमिकल वेपन्स अपने पास रखते हैं, तो इस पर भी रोक लगाने के लिए काम करती है, ठीक है, FATF। तो इसके बारे में भी आपको पता होना चाहिए। अब देखिए FATF में आज की रेट में कितने टोटल मेंबर्स हैं, तो आप ये ध्यान में रखना 37 कंट्रीज और दो रीजनल ऑर्गेनाइजेशन, इसका मतलब टोटल 39 सदस्य हम लोग को देखने को मिलते हैं और दो क्षेत्रीय संगठन है। कौन से कौन से दो क्षेत्रीय संगठन हम लोग को देखने को मिलते हैं? जीसीसी और ईसी, मतलब कि गल्फ कॉपरेशन काउंसिल और यूरोपियन कमीशन। यूरोपियन कमीशन और गल्फ कॉपरेशन काउंसिल ये दो रीजनल ऑर्गेनाइजेशन है और 37 कंट्रीज हम लोग को इसके मेंबर के तौर पर देखने को मिलती हैं। तो ये चीज आप थोड़ी सी ध्यान में रखिएगा और इंडिया भी इसकी मेंबर है, ये भी आप लोग को पता होना चाहिए, ठीक है। जैसे इंडिया हो गई, ऑस्ट्रेलिया हो गई, अर्जेंटीना हो गई, ब्राजील हो गई, कनाडा हो गई, चाइना हो गई, तो ये सब इसकी मेंबर्स हैं। एफएटीएफ की वेबसाइट पर जाकर आप इनके पूरे मेंबर्स की लिस्ट देख सकते हैं। वैसे इट इज नॉट इंपॉर्टेंट, बस ये ध्यान में रखना कि इंडिया इसकी मेंबर है, तो ठीक है, ये चीज आ सकती है। अब देखो एफएटीएफ तीन लिस्ट मेंटेन करती है, ब्लैक लिस्ट, ग्रे लिस्ट और यहां पर शायद डार्क ग्रे लिस्ट के बारे में मेंशन नहीं है, बट मैं चाहूंगा कि आप अपने नो, नोट्स में डार्क ग्रे लिस्ट भी रख लीजिए, क्योंकि ये वाली भी एक लिस्ट मेंटेन करती है एफएटीएफ। तो शुरुआत करते हैं ग्रे लिस्ट से। पहले ग्रे लिस्ट को समझो। जैसे कि पाकिस्तान, पाकिस्तान को आपको मैं बता दूं कि पाकिस्तान को 2018 में, 2018 में, जून 2018 में एफएटीएफ ने ग्रे लिस्ट में पाकिस्तान को रख दिया था, क्योंकि देखो पाकिस्तान जो है वो वेरियस डॉक्यूमेंट्स नहीं दे पा रहा था, क्योंकि एफएटीएफ को पता लग गया था कि पाकिस्तान के अंदर से टेररिस्ट फाइनेंसिंग हो रही है, राइट, टेररिस्ट को फंड करता है पाकिस्तान। अब देखो पहले पाकिस्तान क्या बोलता था, हम टेररिस्ट को फंडिंग नहीं ऑफर करते, कुछ नहीं करते। आज की रेट में बोलने लायक नहीं रहा ये, क्योंकि एफएटीएफ ने क्लियरली बोल दिया कि ये इन्वॉल्व है टेररिस्ट फाइनेंसिंग में, राइट। तो कल को आप इंटरव्यू पैनल के सामने बैठो, अपना पर्सनालिटी टेस्ट दो, या फिर अगर मेंस में भी लिख रहे हो तो आप बिल्कुल दावे के साथ लिख सकते हो कि Pakistan is involved in terrorist financing, Pakistan terrorist financing में इन्वॉल्व है, एंड उसके बारे में इवन एफएटीएफ ने भी कंफर्म किया है, FATF confirmed about it, right, and put Pakistan in its grey list. Pakistan को इसकी ग्रे लिस्ट में इसने शामिल किया है 2018 में एफएटीएफ ने। तो पाकिस्तान को जो है, आ, पाकिस्तान को एफएटीएफ ने जो ग्रे लिस्ट में रखा है क्योंकि वो टेररिस्ट फाइनेंसिंग में इन्वॉल्व है, राइट। एफएटीएफ ने पहले वार्निंग दी थी पाकिस्तान को कि तुम यार जो टेररिस्ट फाइनेंसिंग जो कर रहे हो हमें उसके बारे में पता है, इस टेररिस्ट फाइनेंसिंग को बंद कर दो, राइट, हमें खबर नहीं मिलनी चाहिए कि आप टेररिस्ट फाइनेंसिंग में इन्वॉल्व हो। और फिर इसको कुछ कहा गया कि आप कुछ डॉक्यूमेंट्स वगैरह जारी करो कि आप अपने जो फंड्स वगैरह जो होते हैं वो कहाँ कहाँ पर ट्रांसफर करते हो, ये वाला जो आपका ट्रांजेक्शन है, क्योंकि कुछ खुफिया चीजें होती हैं इनके पास, इंटेलिजेंस के थ्रू पता लग जाती है। बोलते बताओ जरा कि ये वाला ट्रांजेक्शन आपका कहाँ पर गया है, इसका क्या उपयोग किया आपने इतने अमाउंट का, इतने ट्रांजेक्शन का, राइट। तो उस, उन सब चीजों का जवाब पाकिस्तान नहीं दे पाया, तो पाकिस्तान को ग्रे लिस्ट में रख दिया। अब ये ग्रे लिस्ट ऐसी लिस्ट होती है, आपको एक आइडिया लग गया होगा इनिशियल फेज में, मतलब कि एक वार्निंग दी जाती है कि बेटा अभी भी समझ जाओ, अभी भी नहीं समझोगे तो तुम्हें ब्लैक लिस्ट में रख दिया जाएगा, राइट। तो वो चीज होती है। तो कंट्रीज जो कि सेफ हेवन होती हैं या फिर जो टेरर फंडिंग को सपोर्ट कर रही होती हैं, मनी लॉन्ड्रिंग कर रही होती हैं, राइट, तो उन्हें एफएटीएफ ग्रे लिस्ट में रखता है। ये वार्निंग के तौर पर रखता है, उस कंट्री को वार्निंग दी जाती है कि अगर सुधरोगे नहीं बेटा तो तुम्हें ब्लैक लिस्ट में डाल दिया जाएगा। फिर क्या होता है, कंट्री फिर भी नहीं सुधर रही, एक वार्निंग देने के बाद फिर आती है दूसरी वार्निंग जो डार्क ग्रे लिस्ट की हम लोग को देखने को मिलती है, ठीक है। डार्क ग्रे लिस्ट यानी कि सेकंड वार्निंग कि बेटा आप दूसरी बार समझा रहे हैं समझ जाओ। अब फिर भी नहीं समझा सामने वाला तो उसको ब्लैक लिस्ट में डाल दिया जाता है। ये इस, इस पर्टिकुलर लिस्ट को नॉन कोऑपरेटिव कंट्रीज या टेरिटरीज जो है वो कहा जाता है, इन्हें ब्लैक लिस्ट में डाल दिया जाता है। ये कंट्री जो है वो टेरर फंडिंग को और मनी लॉन्ड्रिंग एक्टिविटी को सपोर्ट कर रही होती है। वेरियस वार्निंग देने के बाद भी इन्होंने इन सब एक्टिविटी को बंद नहीं किया होता, बट हालांकि एफएटीएफ फिर भी रिवाइज करती है बार बार इन सब लिस्ट को कि ब्लैक लिस्ट से किसी को निकालना है या ग्रे लिस्ट में किसी को डालना है या निकालना है, तो ये बार बार इनकी वो चीज होती रहती है, यानी कि चेक करते रहते हैं कि सुधरी कि नहीं सुधरी कंट्री, राइट। तो ये वाली चीज भी होती है। अब आप सवाल उठाओ कि सर ये ब्लैक लिस्ट ग्रे लिस्ट में डालने का, अगर डाल दिया किसी कंट्री को, जैसे मान लेते हैं कोई कंट्री ग्रे लिस्ट में आ गई या ब्लैक लिस्ट में आ गई, तो उस कंट्री के लिए क्या होगा, मतलब क्या ऐसा होगा उस कंट्री के लिए, क्या परेशानी उसको झेलनी पड़ सकती है, क्या है ये, मतलब ग्रे लिस्ट में डाल दिया तो उसके बाद क्या। अब देखो जैसे कि पाकिस्तान है, पाकिस्तान को ग्रे लिस्ट के अंदर डाल दिया एफएटीएफ ने, इसका मतलब उसको वार्निंग दे दी, यानी कि पूरे दुनिया को पता लग चुका है कि पाकिस्तान टेररिस्ट फाइनेंसिंग में और मनी लॉन्ड्रिंग में इन्वॉल्व है, ठीक है। अब काफी सारी एमएनसीज हम लोग को देखने को मिलती है, मल्टीनेशनल कंपनीज वगैरह, राइट, तो वो डील कर रही होती है पाकिस्तान के अंदर, राइट, बाहर से, राइट, फॉरेन से डील कर रही होती है। अब एफएटीएफ जो है, जैसे कि कोई बड़ा अमाउंट है, राइट, जो कि ट्रांजैक्शन हो रहा है बड़े अमाउंट का एमएनसी के बीच में, किसी कोई भी कंपनी के बीच में और पाकिस्तान गवर्नमेंट के बीच में, या पाकिस्तान के अंदर, पाकिस्तान की टेरिटरी में या पाकिस्तान में पैसा जा रहा है, ठीक है, एक एमएनसी से या पैसा आ रहा है, एफएटीएफ जाएगी एमएनसी के पास पूछताछ करना है कि भाई बताओ ये ट्रांजैक्शन क्यों हुआ। अब मैं ये नहीं कहता कि एमएनसी गलत है, राइट, बट कोई भी मल्टीनेशनल कंपनी नहीं चाहेगी कि कोई ऑफिशियल अथॉरिटी उसके दफ्तर में आए और आकर पूछताछ करे, राइट, कोई नहीं चाहेगा, सबको अपनी रेपुटेशन पसंद है। जैसे कि बात बिल्कुल वैसे ही है कि अगर कोई व्यक्ति चोर उचक्का है, गुंडा है, राइट, उस व्यक्ति के साथ अगर सीधा साधा व्यक्ति अगर बात भी करता है तो सीधा साधे व्यक्ति को भी पकड़े जाने का उतना ही खतरा होता है जितना कि एक्चुअल मुजरिम को होता है। होता है ना ऐसी वाली चीज। जैसे कि अपन ही देख लें, जैसे कि मैं हूं, मैं अगर एक इंस्टीट्यूशन चला रहा हूं और मुझे पता लगता है कि मैं जिन लोगों के साथ काम कर रहा हूं वो लोग जो है वो किसी गलत धंधे में इन्वॉल्व हैं, ड्रग्स के धंधे में या किसी भी धंधे में इन्वॉल्व हैं, मैं उनके साथ काम नहीं करूंगा, क्योंकि मुझे मुझे पता है कि इनके साथ अगर लगातार मेरे पैसों की लेन देन होती रही तो कल को पुलिस मेरे दरवाजे पे आके मुझसे पूछताछ करने लगेगी। और कोई भी रेपुटेटेड कंपनी या इंस्टीट्यूशन कोई नहीं चाहता है कि उसके दरवाजे पर इंक्वायरी हो, क्योंकि एक तो पहली बात तो वो इतने मतलब जैसे एमएनसी बड़े-बड़े लोगों की अगर बात करें, बड़े-बड़े कंपनी की बात करें, उनका टाइम नहीं होता ये सब चीजें करने का, वो तो अपने बिजनेस पर काम कर रहे होते हैं, राइट, बिजनेस बढ़ाने के ऊपर काम कर रहे होते हैं, तो उनको पता है कि उनका अगर टाइम यहाँ पर वेस्ट होगा इस प्रकार की इन्वेस्टिगेशन में तो वो उनके लिए लॉस है।
और दूसरी बात रेपुटेशन। अब जब पूरे दुनिया जहां को पता है कि पाकिस्तान जो है वो टेररिस्ट फाइनेंसिंग करती है और उसके साथ अगर कोई एमएनसी लिंक क्रिएट कर रही है, उसके साथ संबंध बना रही है, तो हो सकता है कि दूसरी जो प्रतिष्ठित कंट्रीज वगैरह हैं या दूसरी कंपनीज वगैरह हैं वो इसके साथ डील नहीं करेंगी, इसको बॉयकॉट कर देंगे, बोलेंगे अरे यार तुम्हारी संगति खराब है, जाओ तुम उसी के साथ डील करो। बात को समझना। और इस प्रकार से यानी कि अपन लोकल और आसान भाषा में ही अगर चीजों को समझने की कोशिश करें तो बड़ी-बड़ी चीज आसानी से समझ में आ जाती है। अब देखो कितने इजी एग्जांपल्स के थ्रू मैंने आपको ये वाली चीज समझा दी कि क्यों पाकिस्तान अगर ग्रे लिस्ट में तो उसके लिए क्या नुकसान है। नुकसान है, उसके साथ कोई काम नहीं करेगा, ट्रेड नहीं करेगा, काफी सारी कंट्रीज जो है वो उस, उसको बॉयकॉट कर देंगी, कोई काम वाम नहीं करना। अब पाकिस्तान के साथ अगर कोई ट्रेड नहीं करेगा, कोई काम नहीं करेगा, तो आने वाले सम-, समय में पाकिस्तान कंट्री खत्म हो जाएगी। खाने पीने के लिए वहां के सिटीजन्स के पास पैसा रहेगा नहीं, बिजनेस नहीं चलेगा, धंधा नहीं चलेगा, तो क्या क-, खाएंगे, क्या कमाएंगे, कैसे आगे बढ़ेंगे, राइट। तो ये वाली चीज है। World Bank, International Monetary Fund, ये सब इसको लोन नहीं देंगी, सपोर्ट नहीं करेंगी, इंटरनेशनल प्लेटफॉर्म में उसको सपोर्ट नहीं किया जाएगा, राइट। तो ये सब चीजें हैं। और ये तो हो गई बात ग्रे लिस्ट की। ब्लैक लिस्ट में और बुरी हालत हो जाती है, मतलब कि ग्रे लिस्ट में एक बार वार्निंग दी जाती है कि बेटा ब्लैक लिस्ट में आ जाओगे तो पूरी जगह से बॉयकॉट कर दिए जाओगे, है ना। तो ये वाली चीज होती है, इसलिए कोई भी कंट्री पसंद नहीं करती कि वो, अ, जो है वो इस प्रकार से किसी के मतलब, मतलब एफ ए टी एफ की ग्रे लिस्ट या ब्लैक लिस्ट में आए, राइट। तो होपफुली आपको ये बहुत अच्छे से कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया होगा। अब देखो, क्योंकि ये वाली जो चीज है, ये वाला टॉपिक है, लगातार न्यूज में है यार, और इसलिए और जो टॉपिक लगातार होते हैं उनसे रिलेटेड क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। अब देखो, जैसे कि मैंने आपको बताया कि इकोनॉमिक सैंक्शन लग जाते हैं, यानी कि क्या-क्या फेस करना पड़ता है एक कंट्री को अगर वो ग्रे लिस्ट में आ जाती है, और ब्लैक लिस्ट में तो पूरी तरह से बॉयकॉट हो जाता है, तो इकोनॉमिक सैंक्शन लगा देते हैं IMF, World Bank, ADB, Asian Development Bank, जैसा मैंने भी आपको बताया था, राइट। लोन्स मिलने में उनको परेशानी आने लगती है वर्ल्ड बैंक से, एडीबी से और दूसरी कंट्री से। इंटरनेशनल ट्रेड जो है वो रिड्यूस हो जाता है, वो पूरी चीज जो मैंने भी आपको एक्सप्लेन करी, देखो पॉइंट बाय पॉइंट यहाँ पर लिखा हुआ है। और इंटरनेशनल बॉयकॉट पूरे, यानी कि इंटरनेशनल प्लेटफॉर्म में उसको बॉयकॉट कर दिया जाएगा, उसको कोई सपोर्ट नहीं करेगा, अगर उसको कुछ चीज चाहिए तो उसका, उसको कोई प्रोवाइड नहीं कराएगा, तो मतलब बहुत बुरी स्थिति, खराब, राइट। तो ये वाली चीज हम लोग को देखने को मिलती है। और अभी ये टॉपिक न्यूज में क्यों है, तो आइए इसके बारे में बात कर लेते हैं। तो आइडिया लगी गया आपको पाकिस्तान के बारे में कि पाकिस्तान ग्रे लिस्ट में थी। तो पाकिस्तान सरकार अभी नए नियम बना रही है कि कैसे एफ ए टी एफ की ग्रे लिस्ट से बाहर आ सके ये, राइट। तो इसने कुछ नए नियम जो है वो बनाए हैं मनी लॉन्ड्रिंग और टेरर फाइनेंसिंग केसेस को रोकने के लिए, राइट। तो ये क्या कार्रवाई कर रही है, तो देखो ये जित-, बोल रही है कि जितने भी एंटी मनी लॉन्ड्रिंग के केसेस हैं उनकी जांच की जाएगी, उनकी बेहतर तरीके से इन्वेस्टिगेशन की जाएगी, राइट। पुलिस के द्वारा ये एजेंसी वगैरह भी सेटअप कर रहे हैं, एंटी करप्शन एजेंसी वगैरह जो इनकी है, और इस प्रकार की और दूसरी एजेंसीज वगैरह जो है स्पेशलाइज्ड एजेंसी और कुछ पर्टिकुलर विंग वगैरह को सेटअप कर रहे हैं, स्पेशलाइज्ड विंग को, जिससे कि एंटी मनी लॉन्ड्रिंग के केसेस जो है वो उसको बेहतर तरीके से इन्वेस्टिगेट कर सकें और पाकिस्तान के अंदर किसी प्रकार की मनी लॉन्ड्रिंग ना हो तो उस पर रोक लगाई जा सके। तो इस पर ही बेसिकली ये काम करने पर फोकस कर रहे हैं और इसलिए इन्हें नए नियम लेकर आए। बट इतना ये सब चीजें एग्जाम में नहीं आएगी आपको, तो सिंपली बस ये वाली चीज पता होनी चाहिए कि एफ ए टी एफ के द्वारा पाकिस्तान को ग्रे लिस्ट में डाला गया था। अब पाकिस्तान कुछ कदम उठा रही क्योंकि पाकिस्तान को बहुत सारी जगहों से मना हो गया कि ट्रेड नहीं हो पा रहा, बिजनेस नहीं चल पा रहा, तो वो सोच रही कि अरे यार ये तो लफड़ा हो गया, राइट, तो हमें तो अपनी स्थिति सुधारनी होगी, राइट, हमें जो है वो इस प्रकार की एक्टिविटी जो हमारे यहाँ पे हो रही है उसको बंद करना होगा। तो ये वाली चीज़ है। और इस उपायों के आधार पर एफएटीएफ जो है, अगर पाकिस्तान एफएटीएफ ने जो चीज़ कही है कि क्या-क्या चीज़ें पाकिस्तान को फुलफिल करनी है, क्या-क्या डॉक्यूमेंटेशन देने हैं, अगर वो पूरे प्रोवाइड करा सकती है तो फिर उसे जो है वो एग्जिट कर दिया जाएगा इस लिस्ट से, यानी कि वो क्लीन चिट उसको मिल जाएगी कि चलो ठीक है अब कुछ नहीं हो रहा, वहां पर पाकिस्तान के अंदर ऐसी एक्टिविटी नहीं हो रही। तो ये वाली बात है। तो इससे रिलेटेड न्यूज थी और ये पूरा एफएटीएफ का टॉपिक था। होपफुली बहुत अच्छे से आपको क्लियर हुआ होगा। अब देखिए, बताया जा रहा है कि चाइना ने बांग्लादेश को थ्रेटन किया है, यानी कि चाइना ने डराया है बांग्लादेश को, धमकी दी है और कहा है कि अगर वो क्वाड को ज्वाइन करती है बांग्लादेश, क्वाड कंट्री को, ग्रुप ऑफ फोर कंट्रीज जो है, क्वाड कंट्रीज, क्वाड्रिलेटरल कंट्रीज, पता है ना कौन सी कौन सी, इंडिया, कितनी बार बात करी हमने, India, Japan, Australia, United States, very important, ये नाम बिल्कुल रटे हुए हो जाने चाहिए अभी तक तो। तो अगर बांग्लादेश क्वाड को ज्वाइन करती है, उनके साथ किसी प्रकार की डील करती है, तो बांग्लादेश को जो है वो भरपाई करनी पड़ेगी, यानी कि बहुत बुरी स्थिति बांग्लादेश की चाइना कर देगा, ऐसा इसने धमकी दी है, राइट। तो चाइना ने बहुत बुरी तरह से धमकी दी है, राइट, बांग्लादेश को कि वो अगर बांग्लादेश पार्टिसिपेट करती है क्वाड में तो फिर बांग्लादेश के साथ ये मान के चलो कि उसके संबंध पूरी तरह से खराब हो जाएंगे। और चाइना ने क्वाड को एंटी चाइना ग्रुप के तौर पर देखा और कहीं ना कहीं ये बिल्कुल सही भी है, क्योंकि क्वाड भी कई बार खुद ही बोलता है कि हमें तो, हम ये चार कंट्रीज मिलकर चाइना को काउंटर करना है हम लोग को इस क्षेत्र में, पैसिफिक इंडियन ओशन के क्षेत्र में। और गाइस 2020 से ही अगर हम लोग देखें तो चाइना जो है वो इस मुद्दे पे, और स्पेशली अगर क्वाड की अगर हम लोग बात करें तो क्वाड को लेकर जो है, क्वाड को रिफर करते हुए चाइना जो है वो बहुत स्ट्रिक्ट हो गया है। और स्ट्रिक्ट भी नहीं, मतलब कि अगर हम बात करें अनडिप्लोमेटिक चीजों की अगर बात करें, जैसा भी उसने बांग्लादेश के साथ किया, राइट, यानी कि किसी भी कंट्री को इस प्रकार की वार्निंग देना सही बात नहीं है, वो डिप्लोमेटिक पॉलिसी के अंदर आता ही नहीं है। तो अनडिप्लोमेटिक तरीके से हमने देखा कि बांग्लादेश को अभी वार्निंग दी, ये क्लियरली इंडिकेट करता है कि बीजिंग जो है वो चिढ़ गया है, राइट, इस ग्रुप से, क्वाड ग्रुप से, और उसको पता है कि ये जो ग्रुप है वो इंडो पैसिफिक क्षेत्र में चाइना को काउंटर करने के लिए हमें देखने को मिल रहा है, तो इसको लेकर वो बहुत बुरी तरह से क्वाड से चिढ़ गया है, राइट। क्वाड ग्रुपिंग के बारे में आपको पढ़ा ही चुका हूँ, जापान, इंडिया, ऑस्ट्रेलिया और यूएसए, ये चार कंट्रीज के नाम आप ध्यान में रखना। तो क्वाड्रिलेटरल सिक्योरिटी डायलॉग ये हम लोग को देखने को मिलता है, क्वाड ग्रुप। सभी चार कंट्रीज जो है ये बेसिकली एक कॉमन ग्राउंड क्रिएट करते हैं। इनको पता है, एक तो चारों कंट्री जो है डेमोक्रेटिक कंट्री हम लोग को देखने को मिलती है, इस क्षेत्र पर उनका कॉमन इंटरेस्ट है कि मैरीटाइम ट्रेड जो है वो फ्री होना चाहिए, यानी कि किसी प्रकार की रोक नहीं होनी चाहिए, और इंडो पैसिफिक क्षेत्र है वहां पर सिक्योरिटी बरकरार होनी चाहिए। और इनका मेन फोकस चाइना के ऊपर ही है, क्योंकि इस क्षेत्र पर चाइना क्या करता है, चाइना इस क्षेत्र को कंट्रोल करने की कोशिश करता है। चाइना बोलता है जैसे कि साउथ चाइना सी जो है वो चाइना का है, राइट। कई बार ऑस्ट्रेलिया के पास आकर, ऑस्ट्रेलिया के समुद्र में आकर अपनी सबमरीन भेजकर वापस रिटर्न कर देता है, ऑस्ट्रेलिया को पैनिक कर देता है।
कभी कभी अभी देखो बीच में इसके चाइना के सबमरीन वगैरह, नेवल शिप वगैरह भी जो है वो इंडियन ओशन पर घूमते हुए निकले पाए गए थे, राइट। कुछ समय पहले अपन ने डिस्कस भी किया था, राइट। तो वो बिना किसी संदेश के इस प्रकार की जब एक्टिविटी करता है तो वो कहीं ना कहीं पैनिक क्रिएट करने की कोशिश करता है। बट अब क्या हो गया, अब क्वाड कंट्री मिलकर उसको पैनिक दे रहे हैं, राइट, उसकी दिल की धड़कनें तेज कर रहे हैं, तो इसलिए वो थोड़ा सा चिढ़ा हुआ है अब कि यार ये क्या नाटक है, राइट। और ये ग्रुप जो है इसके बारे में 2004 में हम लोग को देखने को मिला था, जब चार कंट्री एक साथ इकट्ठा हुई थी और इन्होंने फोकस किया सुनामी के बाद, 2004 की सुनामी के बाद चार कंट्री एक साथ इकट्ठा हुई, इन्होंने बोला कि यार इस क्षेत्र में डेवलपमेंट हमें करना है, राइट, और इस क्षेत्र में डेवलपमेंट करने के लिए चार कंट्री का एक साथ होना बहुत जरूरी है। और पहली बार इनकी मीटिंग 2007 में हुई, 2004 के बाद, राइट, आसियान में association of South East Asian की समिट में हमें देखने को मिली थी। और इंटेंशन यही था कि मैरीटाइम कॉपरेशन को बढ़ाना है चारों नेशन के बीच में, आपस में मिलकर समुद्री सहयोग जो है वो करें चारों कंट्रीज मिलकर। इस ग्रुप का सिग्निफिकेंस, महत्व हम लोग को क्या देखने को मिलता है, तो क्वाड जो है वो एक अपॉर्चुनिटी प्रोवाइड कराता है लाइक माइंडेड कंट्रीज के लिए, यानी कि ये चारों कंट्री जिनका फोकस एक ही टाइप का है, राइट, जैसे कि इस क्षेत्र पर, इंडो पैसिफिक क्षेत्र पर सुरक्षा प्रोवाइड कराना, इस क्षेत्र पर ट्रेड जो हो वो फ्री हो, राइट, फ्री ट्रेड हो, किसी प्रकार का रिस्ट्रिक्शन ना हो, और चाइना को इन्हें काउंटर करना, ये मेन चीज इनकी हमें देखने को मिलती है। और चौथी चीज आप डेवलपमेंट भी लिख सकते हो कि इस क्षेत्र में डेवलपमेंट हो, ग्रोथ हो, राइट। तो ये बेसिकली फोकस करते हैं वेरियस प्रोजेक्ट्स पर मिलकर काम करने के ऊपर फोकस करते हैं, कोलैब, कोलैबोरेट करते हैं वेरियस प्रोजेक्ट्स पर, राइट। और मेंबर जो है उनका विजन यही है, open and free Indo Pacific, जैसे मैंने आपको बताया फ्री ट्रेड होना चाहिए, डेवलपमेंट होना चाहिए, इकोनॉमिक प्रोजेक्ट जो है वो यहाँ पर होने चाहिए, राइट, जो कि मैरीटाइम डोमेन को प्रमोट करें, राइट, अवेयरनेस प्रमोट करें, मैरीटाइम सिक्योरिटी वहां पर मेंटेन रहे, राइट। तो इस पर ये मेनली फोकस करते हैं। और वैसे अगर हम लोग बात करें गाइस, जैसे कि ये चार कंट्रीज की, तो बहुत सारे प्लेटफॉर्म्स पर ये चार कंट्री एक साथ मेंबर्स हम लोग को देखने को मिलती है काफी सारे प्लेटफॉर्म्स में। तो बताया जाता है कि इसे किसी एक विशेष संदर्भ में नहीं देखा जाना चाहिए, तो ऐसा बोला जाता है, बट हमें पता है कि ये चार कंट्रीज मिली क्यों है, चाइना को स्पेशली काउंटर करने के लिए। गाइस बात करेंगे नेशनल रजिस्टर ऑफ सिटीजन्स के बारे में, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक, राष्ट्रीय नागरिक रजिस्टर। तो ये क्या है इसके बारे में डिटेल में समझते हैं। तो सबसे पहली चीज तो आपको ध्यान में रखनी है कि ये एक ऑफिशियल रिकॉर्ड हमें देखने को मिलता है, ये एक ऑफिशियल रिकॉर्ड है, इसके अंदर उन लोगों के नाम शामिल किए जाते हैं जो लीगल इंडियन सिटीजन्स होते हैं। ये डेमोग्राफिक इंफॉर्मेशन रखता है उन सभी लोगों की जो लोग क्वालिफाई होते हैं as a citizen of India के तौर पर और सिटीजनशिप एक्ट 1955 के तहत, राइट। तो अगर मैं आसान भाषा में अगर आपको ये इसके बारे में समझाऊं कि एनआरसी क्या है, तो ये लिस्ट एक हम लोग को इंडियन सिटीजन्स की देखने को मिलती है। और ये लिस्ट को बनाने का मेन उद्देश्य ये है कि जो भी लोग इलीगल तरीके से इंडिया में रह रहे हैं उनको आइडेंटिफाई करके वापस उनकी जो नेटिव कंट्री है जहां से वो भाग कर आए हैं इंडिया के अंदर, वहां पर उन्हें डिप्लॉय कर दिया जाए।
क्यों? क्योंकि कोई भी टॉपिक पढ़ो आप तो उसका मेन पर्पस आपको पता होना चाहिए कि अगर ये एनआरसी है, नेशनल रजिस्टर ऑफ सिटीजन है, तो एक तो समझ में आएगा कि रजिस्टर है ये, राइट। तो यहाँ पर एक लिस्ट जो है वो प्रिपेयर की जाती है। अब किसकी लिस्ट प्रिपेयर की जाती है? राष्ट्रीय नागरिक इंडियन सिटीजन की जो लिस्ट जो है वो प्रिपेयर की जाती है, है ना। तो इस लिस्ट जो होती है वो इंडियन सिटीजन्स की होती है। अब जो भी व्यक्ति इस लिस्ट के अंदर शामिल नहीं होते हैं, मतलब कि उनके पास इंडियन सिटीजनशिप नहीं है, वो इलीगल तरीके से इंडिया के अंदर रह रहे हैं। तो इलीगल माइग्रेंट्स को आइडेंटिफाई करने के लिए ये एनआरसी की प्रोसेस हमें देखने को मिलती है। क्वेश्चन अगर आता है कि ये रजिस्टर कब पहली बार प्रिपेयर किया गया था, तो आपको ध्यान में रखना है 1951 के सेंसस के बाद, सेंसस ऑफ इंडिया के बाद पहली बार इस रजिस्टर को प्रिपेयर किया गया था। उसके बाद से अभी तक ये रजिस्टर को अपडेट नहीं किया गया है, राइट। और आपको बता दें कि इस डेटाबेस को मेंटेन करने की सिर्फ और सिर्फ डेटाबेस के, मतलब इस लिस्ट के अंदर जो डेटाबेस है उसको मेंटेन करने की इजाजत सिर्फ और सिर्फ आसाम राज्य को है। सिर्फ आसाम राज्य ही जो है वो इस तरह के डेटाबेस को तैयार कर सकती है, केवल आसाम, केवल ओनली आसाम स्टेट। तो बार बार मैं आसाम के ऊपर स्ट्रेस इसलिए दे रहा हूं क्योंकि आप जब आसाम के मैप को देखेंगे तो आपको नजर आएगा कि आसाम स्टेट जो है बांग्लादेश के साथ अपनी बाउंड्री शेयर करती है और 1971 में लाखों की संख्या में बांग्लादेशी इलीगल तरीके से इंडिया में एंटर हुए थे और इवन आज भी बिना किसी वैलिड वीजा, पासपोर्ट, परमिशन के इंडिया के अंदर ही रह रहे हैं, बिना किसी सिटीजनशिप के इंडिया के अंदर ये लोग रह रहे हैं, राइट। तो उनको आइडेंटिफाई करके दोबारा से उनको वापस डिपोर्ट करने के ऊपर फोकस करते हुए ये लिस्ट को अपडेट करने की बात की जा रही है। और एनआरसी की अपडेट की प्रक्रिया जो है वो कंप्लीट हो चुकी है, इसके बारे में भी आपको पता होना चाहिए। लेटेस्ट डेटा उसका निकल चुका है, राइट। उसमें भी काफी सारे लोगों के नाम शामिल नहीं है, तो वो लोग फॉरेनर ट्राइब्यूनल कोर्ट में, फॉरेनर्स ट्राइब्यूनल में अभी भी अपनी एप्लीकेशंस दे रहे हैं, राइट, कि जिससे कि वहां पर फॉरेनर्स ट्राइब्यूनल पर जो है वो साबित कर सकें कि वो इंडियन सिटीजन ही है। क्योंकि कई बार ये भी ऐसी एप्लीकेशंस आ रही हैं कि काफी सारे लोग हैं जिनके पास अपनी सिटीजनशिप को प्रूव करने के लिए कोई वैलिड डॉक्यूमेंट नहीं है, क्योंकि होते हैं कुछ गरीब लोग, उनके वो अपने डॉक्यूमेंट्स वगैरह मेंटेन करके नहीं रखते हैं, तो वो बट वो दावा कर रहे हैं कि वो इंडियन सिटीजन ही है, बट उनके पास कोई वैलिड डेटा नहीं है, वैलिड प्रूफ नहीं है, राइट। तो उसका भी केस जो है वो कई बार कई सारे लोगों का केस इस प्रकार से हम लोग को देखने को मिल रहा है फॉरेनर्स ट्राइब्यूनल में, राइट। और आपको बता दें 2014 में ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने ऑर्डर किया था कि एनआरसी की लिस्ट को अपडेट कर दिया जाए सिटीजनशिप एक्ट 1955 और सिटीजनशिप रूल्स 2003 के अकॉर्डिंग आसाम के सभी पार्ट्स में, और ये प्रोसेस जो थी वो 2015 में ऑफिशियली शुरू हो गई थी। और गाइज एनआरसी को लेकर अभी इशू भी काफी ज्यादा चल रहे हैं। इवन ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने भी कहा था कि जो अपडेटेड लिस्ट है एनआरसी की, उसकी जो पूरी एक्सरसाइज प्रक्रिया जो हो रही है तो उसको मॉनिटर किया जाए प्रॉपर तरीके से, क्योंकि साढ़े तीन करोड़ या फिर तीन करोड़ तीस लाख एग्जैक्टली अगर हम लोग बात करें तो इतने एप्लीकेंट्स में से करीब बीस लाख के आसपास या उन्नीस लाख से लेकर बीस लाख के आसपास ऐसे एप्लीकेंट्स हैं जिनको इस अपडेटेड ड्राफ्ट से हटा दिया गया है और वो बोल रहे हैं कि वो इंडियन सिटीजन्स हैं, बट फिर भी उन्हें इस लिस्ट में शामिल नहीं किया गया क्योंकि उनके पास वैलिड डॉक्यूमेंट्स नहीं थे ये प्रूव कर पाए कि वो इंडियन सिटीजन्स हैं, राइट। तो ये एनआरसी का जो टॉपिक है ये काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है। इससे रिलेटेड जो मैंने आपको फैक्ट्स बताए हैं वो डेफिनेटली आपको पता होनी चाहिए। प्रीलिम्स में इससे रिलेटेड क्वेश्चंस आपसे पूछे जा सकते हैं एनआरसी के बारे में। अब आपको बता दें कि अभी ये टॉपिक हमें न्यूज में क्यों देखने को मिला था, तो आसाम के चीफ मिनिस्टर, आसाम के मुख्यमंत्री हिमंता बिस्वा शर्मा, इन्होंने कहा है और इनकी जो गठबंधन वाली सरकार है उन्होंने ये चीज कही है कि जो अपडेटेड लिस्ट जो सिटीजन्स की है, स्पेशली उन डिस्ट्रिक्ट की जो डिस्ट्रिक्ट बांग्लादेश के साथ अपनी बाउंड्री शेयर करती है आसाम की वो डिस्ट्रिक्ट, तो वहां पर बीस परसेंट जो एप्लीकेंट्स हैं उनका रीवेरिफिकेशन करना चाहिए और जो रिमेनिंग डिस्ट्रिक्ट्स हैं वहां पर दस परसेंट का रीवेरिफिकेशन फिर से करना चाहिए, ये सुनिश्चित करने के लिए कि किसी के साथ अन्याय ना हो। मतलब कि कोई ऐसा व्यक्ति जो इंडियन सिटीजन है बट उसके पास वैलिड डॉक्यूमेंट्स वो नहीं दिखा पा रहा है या उसने नहीं रखे हैं अपने पास संभाल के, तो उस कारणवश जो है वो उसको नुकसान नहीं पहुंचना चाहिए। तो ये है गाइस जिसके बारे में आपको एक बेसिक सी जानकारी, बेसिक सा आइडिया होना चाहिए, राइट। गाइस बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक की अब बात करेंगे F C R A. Again ये टॉपिक रिपीटेड है जिसके बारे में पहले मैं आपको पढ़ा चुका हूं, foreign contribution regulation act, very important topic. देखो इसके नाम से आपको क्या समझ में आ रहा है, फॉरेन कंट्रीब्यूशन, जो भी फॉरेनर्स का कंट्रीब्यूशन आता है इंडिया के अंदर तो उसको रेगुलेट करने के ऊपर ये कानून है, राइट। तो अभी मुद्दा क्या हम लोग को देखने को मिल रहा है कि कुछ एनजीओ हैं वो दिल्ली पहुंच गए, दिल्ली हाई कोर्ट पहुंच गए। क्यों पहुंच गए? तो वो चैलेंज कर रहे हैं यूनियन होम मिनिस्ट्री के एक डिसीजन को। यूनियन होम मिनिस्ट्री ने अमेंड किया है एफसीआरए को और मैंडेटरी बनाया है ऐसे एनजीओ को जो फॉरेन कंट्रीब्यूशन लेते हैं, राइट, जिनके पास फॉरेन फंडिंग आती है, तो उनको न्यू दिल्ली के अंदर एसबीआई की एक ब्रांच में जो है वो खाता खुलवाना होगा और उसके लिए उन्होंने इकतीस मार्च की उन्हें डेडलाइन दे रखी है, राइट, कि इकतीस मार्च तक खाता जो है वो खुलवा लें। कहां पर? न्यू दिल्ली के अंदर एसबीआई ब्रांच में। ऐसे एनजीओ जो फॉरेन फंडिंग रिसीव करते हैं, जिनको फॉरेन से, विदेशों से जो है वो फंड मिलता है, डोनेशन मिलता है, कंट्रीब्यूशन इन्हें मिलता है।
अब ऐसा क्यों किया, तो लॉजिक लगाओ, राइट। काफी सारे एनजीओ हैं जो घोटाला करते हैं, ठीक है, फॉरेन से उनके पास जो कंट्रीब्यूशन आता है उसका जिस पर्पस के लिए वो कंट्रीब्यूशन आ रहा है, राइट, वो पर्पस को छोड़कर वो दूसरे किसी एक्टिविटी में वो पैसा लगा देते हैं, राइट। कई बार खा जाते हैं, कई बार हम इवन ये तक देखते हैं कि कुछ यानी कि डैमेज करने की फाइनेंसिंग होती है, जैसे कि हमारे यहाँ दंगा करवाने की और इस प्रकार की फाइनेंसिंग होती है ऐसी एक्टिविटीज में, तो ये वाली हरकतें हो जाती है, राइट। तो ऐसी हरकत जो है वो ना हो और प्रॉपर तरीके से फॉरेन कंट्रीब्यूशन मॉनिटर रहे कि जो पैसा आ रहा है फॉरेन से जो फंडिंग आ रही है, क्योंकि कई बार ऐसा भी होता है कि ब्लैक मनी जो होता है वो व्हाइट मनी में इन लोग इस प्रकार से कन्वर्ट कर देते हैं, क-, कई सारे सेंस में हम लोग इस प्रकार से देखते हैं। और कई बार तो खा लिया जाता है पैसा, यानी कि सही जगह जिस पर्पस के लिए वो आए, जैसे कि किसी फॉरेनर ने जो है वो एक एनजीओ को कंट्रीब्यूट किया कि मेरी तरफ से जो है पैसा जो है वो दिव्यांगजन जो बच्चे हैं उनकी एजुकेशन पे लगा दो या उनको फैसिलिटी प्रोवाइड करा दो, या जो भी कैंसर पेशेंट है उनको उनकी मदद करो, जो गरीब लोग हैं उनकी मदद करो, राइट, भुखमरी को खत्म करो। तो ऐसे अलग-अलग एनजीओ अलग-अलग प्रोजेक्ट्स पर काम करते हैं ना, तो वैसे अगर उनका पैसा आ रहा है और एनजीओ अगर वो पैसा खा जाए, उसको उस पर्पस में उपयोग में ना ले जिस पर्पस के लिए वो पैसा आए, तो ये तो गलत बात हो जाएगी ना। तो ये वाली चीज यहाँ पर बताई जा रही है कि ऐसे जो पैसे आते हैं फॉरेन से उनको बेसिकली रेगुलेट करने के लिए जो है ये फॉरेन कंट्रीब्यूशन रेगुलेशन एक्ट हमें देखने को मिलता है। इसने कंपलसरी कर दिया है सभी एनजीओ के लिए जो एनजीओ फॉरेन कंट्रीब्यूशन लेते हैं, राइट, जिनके पास फॉरेन कंट्रीब्यूशन आता है, कि उन्हें दिल्ली के अंदर एक बैंक अकाउंट ओपन करना होगा और उसी बैंक अकाउंट में पैसा आएगा, राइट। बट इससे कई संगठन जो है उनका काम बाधित हुआ है, राइट। क-, काफी सारे ऑर्गेनाइजेशन जो है वो, अ, वर्क नहीं कर पा रहे हैं क्योंकि इस शर्त के कारण ऐसे संगठन जो है उनके पास कंट्रीब्यूशन नहीं आ पा रहा है। अब क्या प्रॉब्लम थी एनजीओ को बैंक अकाउंट खोलने में, मुझे तो ये समझ में नहीं आया। प्रॉब्लम तो नहीं होनी चाहिए, राइट। कई एनजीओ जो है इन नए नियम से प्रभावित हुए हैं जिससे महामारी के दौरान उनके द्वारा किए जाने वाले राहत कार्यों में बाधा उत्पन्न हो गई है, राइट। तो ये वाली बात यहां पर बताई जा रही है। बट आपको मैं एफसीआरए के बारे में समझाता हूं, फॉरेन कंट्रीब्यूशन रेगुलेशन अमेंडमेंट 2020 के बारे में समझाता हूं। तो देखो, ये प्रोहिबिट करता है पब्लिक सर्वेंट को, लोक सेवकों के लिए किसी भी विदेशी धन को स्वीकार करने को निषिद्ध किया जाता है कि कोई भी पब्लिक सर्वेंट जो है वो फॉरेन फंडिंग किसी भी प्रकार की रिसीव नहीं कर सकता, फर्स्ट पॉइंट। और जो गैर सरकारी संगठन है, एनजीओ है, इनके द्वारा प्रशासन संबंधी लागतों के लिए विदेशी फंड के उपयोग को मौजूदा 50% से कम करके 20% करने का प्रस्ताव किया गया है। ये क्या चीज है, देखो, जैसे कि सौ डॉलर्स भेजा फॉरेन से, राइट, किसी फॉरेनर ने एक एनजीओ को, इसमें ये बोलते हैं कि पचास डॉलर तो इनका खर्च हो गया पूरी व्यवस्था करने में और पचास डॉलर ही जो है वो कंट्रीब्यूट किया जाएगा। तो 50% का वो था एडमिनिस्ट्रेटिव कॉस्ट, तो उसको घटा के यहां पर कर दिया 20%। मतलब कहा कि अगर सौ रुप-, सौ डॉलर्स अगर बाहर से आ रहे हैं तो उसमें आप बीस डॉलर अपने एडमिनिस्ट्रेटिव खर्चे पर उपयोग कर सकते हो, बाकी अस्सी डॉलर उस पर्पस में यूज किए जाएंगे जिस पर्पस के लिए वो फंड आपने रिसीव किया है। और ये भी कहा गया है कि फॉरेन फंडिंग अगर किसी एनजीओ को मिलेगी तो वो एनजीओ किसी भी प्रकार से उस फॉरेन फंडिंग को ट्रांसफर नहीं कर सकते किसी भी ऑर्गेनाइजेशन को या किसी भी पर्सन को। इन्होंने आधार कार्ड जो है वो मैंडेटरी आइडेंटिफिकेशन डॉक्यूमेंट बना दिया है जितने भी ऑफिस बियरर्स हैं, यानी कि जितने भी जो एनजीओ हैं उसके जितने भी डायरेक्टर्स होते हैं, ऑफिस में काम करने वाले लोग होते हैं और दूसरे जो एनजीओ के साथ मिलकर जो दूसरे इंस्टीट्यूशन जो अटैच्ड होते हैं, राइट, या जो भी एसोसिएशन करते हैं जिन्हें फॉरेन डोनेशन रिसीव होता है, तो उनके लिए आधार कार्ड इन्हें जो है वो सबमिट करना होगा, यानी आधार कार्ड की इंफॉर्मेशन जो है वो आइडेंटिफाई करने के लिए देनी होगी। तो ये वाली चीज यहाँ पर बताई गई है। इसने इवन अलाउ किया है कि केंद्र सरकार जो है वो इंक्वायरी बिठा सकती है ऐसी बॉडीज के ऊपर जो एफसीआरए के साथ जो है वो जुड़ी हुई, मतलब ऐसे एनजीओ जिन्होंने रजिस्टर किया एफसीआरए के तहत फॉरेन कंट्रीब्यूशन रिसीव करने के लिए, तो उनके पास जो फॉरेन कंट्रीब्यूशन आया है, जो अनयूटिलाइज्ड फॉरेन कंट्रीब्यूशन है जिसको अभी तक यूज नहीं किया है, राइट, तो कहा गया है कि जो फॉरेन कंट्रीब्यूशन अभी तक आपने यूज नहीं किया है, जिस पर्पस के लिए वो लाया, आपने बुलवाया था, रिसीव किया था, तो आप उसको यूटिलाइज नहीं कर सकते। और जो रिमेनिंग पोर्शन जो फॉरेन कंट्रीब्यूशन का जो आपको रिसीव हुआ है, राइट, तो वो भी आप यूटिलाइज नहीं कर पाओगे। मतलब कि जो फॉरेन कंट्रीब्यूशन आया जिस पर्पस के लिए, आप उस पर्पस में उसको खर्च करो। अगर आप ये बोल रहे हो कि अपने पास अकाउंट में रखकर ये बोल रहे हो कि वो उस पर्पस के लिए आया था, उसको हमने अभी रोक के रखा हुआ है, राइट, तो फिर वो जो आपने जो रोक के रख दिया उसको फिर आप यूज जो है वो नहीं कर सकते, राइट। इसमें इवन लिमिट लगा दी गई है फॉरेन फंड्स के उपयोग के ऊपर एडमिनिस्ट्रेटिव पर्पस के लिए, जो मैंने भी आपको समझा दिया, पचास परसेंट से बीस परसेंट कर दिया। इसका इंपैक्ट ये भी होगा, मतलब एक इसमें नेगेटिव पॉइंट ये हमें देखने को मिल रहा है कि रिसर्च और एडवोकेसी ऑर्गेनाइजेशन जो होते हैं उनके ऊपर इंपैक्ट पड़ेगा, राइट, यानी कि जो लोग रिसर्च वगैरह करते हैं, राइट, आप आर एन डी में थोड़ा पैसा लगता है, right, administrative cost R and D की थोड़ी सी ज्यादा रहती है, तो कहा गया है कि फिर वो अपनी एडमिनिस्ट्रेटिव कॉस्ट जो है वो मीट नहीं कर पाएंगे, यानी कि एडमिनिस्ट्रेटिव कॉस्ट जो है वो लागत जो है वो मतलब उसमें वो काम नहीं कर पाएंगे इतनी कम लागत में, और सही काम जो है वो फिर हो नहीं पाएगा। तो ये वाले एक नेगेटिव पॉइंट इसके अंदर हमें देखने को मिल रहा है। तो इसकी एक आपको जनरल सी जानकारी होनी चाहिए, एक आइडिया होना चाहिए इस चीज के बारे में, एफसीआरए के बारे में, क्योंकि मेन चीज जो है वो आप लोग के लिए समझने की वो एफसीआरए है। गाइस, साउथ सूडान की पार्लियामेंट जो है वो भंग हो गई है, संसद भंग हो गई है, इससे रिलेटेड ये न्यूज हमें देखने को मिली है। साउथ सूडान के जो प्रेसिडेंट है, राष्ट्रपति है सल्वा कीर, इनके द्वारा संसद को भंग कर दिया गया है और देश के गृह युद्ध के विरोधी पक्षों के सांसदों को अब 2018 के शांति समझौते के तहत नियुक्त किया जाएगा। तो 2018 में एक साइन हुआ था, एक पीस अकॉर्ड हमें देखने को मिला था, जिसके तहत यह भी कहा गया था कि एक नई लेजिस्लेटिव बॉडी जो है वो सेटअप की जाएगी और देश में साउथ सुडान में जो है वो शांति बरकरार की जाएगी। और ये साइन हुआ था मिस्टर कीर के बीच में और उपराष्ट्रपति वाइस प्रेसिडेंट रीच मचर के बीच में ये हुआ था, रीक मचर के बीच में ये हस्ताक्षर हुआ था, ये शांति समझौता, राइट। तो जो लॉ मेकर्स हैं, जो पार्लियामेंटेरियन आप कह सकते हैं, जो अपोजिट साइड के हैं, यानी कि अपोजिंग पार्टी के जो हम लोग को देखने को मिलते हैं, अब उन्हें अपॉइंट किया जाएगा राइट, इस 2018 पीस अकॉर्ड के तहत। और 2018 के समझौते के अनुसार नई विधानसभा जो नई लेजिस्लेटिव बॉडी है उसमें 550 विधायक होंगे और जिसमें 332 की बहुमत है, जो कि ये हम लोग को इसकी पार्टी की, मिस्टर कीर की पार्टी की देखने को मिल रही है, ठीक है। तो ये वाली चीज आप लोग को थोड़ी सी पता होनी चाहिए। और सांसदों को विभिन्न दलों द्वारा नामित किया जाएगा, तो पार्लियामेंटेरियंस नॉमिनेट किए जाएंगे अलग-अलग पार्टीज के द्वारा। कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट की बात करें साउथ सुडान से रिलेटेड, तो दक्षिण सुडान जो है ये एक लैंडलॉक कंट्री हम लोग को देखने को मिलती है ईस्ट और सेंट्रल अफ्रीका पर। इसको मतलब यानी कि इसकी बॉर्डर वाली जो इसकी कंट्रीज हैं, यानी कि इसके साथ जो कंट्रीज बॉर्डर शेयर करती हैं, तो वो सूडान है। इसके ऊपर आप नॉर्थ में देखेंगे तो सूडान आपको दिखाई देगी, ईस्ट में देखेंगे तो इथोपिया है, सेंट्रल अफ्रीका रिपब्लिक इसके वेस्ट में है और साउथ में युगांडा जैसी ये कंट्री हम लोग को देखने को मिलती है जो कि इसके साथ अपनी बाउंड्री शेयर करती है। और आपको बता दें कि 2011 में जो सूडान जो है, अगर आप मैप में देखेंगे अफ्रीका के तो आपको एक सूडान दिखाई देती है और एक साउथ सूडान एक अलग कंट्री दिखाई देती है। तो ये नई कंट्री 2011 में ही बनी थी, राइट, और इसने अपने आप को सूडान से जो है वो अलग कर लिया था, इंडिपेंडेंस इसने हासिल कर ली थी सूडान से। और इसमें एक बहुत बड़ा दलदल वाला इलाका है सुड नाम का, सुड, राइट, और स्वैम्प रीजन ये हम लोग को दलदल वाला क्षेत्र हम लोग को देखने को मिलता है, जिसने एक व्हाइट नाइल बनाई हुई है जिसे बहर अल जबल कहा जाता है, जिसका मतलब है माउंटेन रिवर। तो क्वेश्चन आ जाए व्हाइट नाइल कहां पर है, तो साउथ सुडान पर है, उसके दलदल वाले इलाके पर जिसको नाम दिया गया है सुद। और ये व्हाइट नाइल जो नदी हम लोग को देखने को मिल रही है ये जूबा से होती हुई गुजरती है, इस कंट्री की कैपिटल से होती हुई गुजरती है। तो ये वाली चीज भी आपको पता होनी चाहिए। इसी के साथ पेपर टू के पूरे टॉपिक्स फिनिश होते हैं। Now paper three के टॉपिक्स को कवर करेंगे। गाइस, निकोबार आइलैंड पर एक प्रोजेक्ट पर काम किया जा रहा है, काम को मंजूरी दे दी गई है कि वो काम जो है वो शुरू हो सकता है, बट कुछ शर्तों के साथ। तो थोड़ी देर से ये मैं न्यूज के बारे में आपको बताऊंगा, पहले मैं आपको ये प्रोजेक्ट के बारे में बताता हूं। तो नीति आयोग का ये प्रोजेक्ट है ग्रेट निकोबार आइलैंड पर, राइट। इस प्रोजेक्ट के अंदर इंटरनेशनल कंटेनर ट्रांसशिपमेंट टर्मिनल तैयार किया जा रहा है। ये क्या होता है इंटरनेशनल कंटेनर ट्रांसशिपमेंट टर्मिनल? तो जो, जो जहाज वगैरह जो होती हैं, जो अपने पास सामान वगैरह लेकर आती हैं, राइट, सामान वगैरह अपने पास लाद के लेकर आती हैं, तो सामान जो है वो यहाँ पर उतारा जाएगा, चढ़ाया जाएगा, राइट। या जैसे कि किसी कंट्री से सामान आकर यहाँ पर इंडिया में रुका, फिर वो दूसरी कंट्री में जा रहा है, उसकी ऑफलोडिंग हुई उस शिप की, फिर ऑनलोड किया, फिर वो दूसरी कंट्री में जा रहा है, राइट। या इंपोर्ट एक्सपोर्ट के जो सामान इस प्रकार के कुछ हम लोग को देखने को मिलते हैं, तो वो उसके लिए एक इंटरनेशनल कंटेनर ट्रांसशिपमेंट टर्मिनल यहाँ पर बनाया जा रहा है। ग्रीनफील्ड एक नया इंटरनेशनल एयरपोर्ट तैयार किया जा रहा है, पावर प्लांट तैयार किया जा रहा है और टाउनशिप तैयार की जा रही है जो कि एक सौ छियासठ स्क्वायर किलोमीटर के एरिया पर फैली होगी। यहां पर कोस्टल और ट्रॉपिकल फॉरेस्ट हम लोग को देखने को मिलेंगे, राइट। और इस पर्टिकुलर जो पूरे प्रोजेक्ट है उसकी कॉस्ट पिछहत्तर हजार करोड़ रुपए एस्टिमेट की गई है।
तो ये कुछ डेवलपमेंट होने वाला है ग्रेट निकोबार में, काफी अच्छा प्रोजेक्ट है। बट प्रोजेक्ट तो अच्छा है, बट प्रोजेक्ट से जुड़ी कुछ चिंताएं हैं, जैसे कि ये जो प्लान जब इसका ब्लूप्रिंट जब रखा गया, राइट, कि किस प्रकार से ये प्रोजेक्ट की जो है वो शुरुआत होगी, किस प्रकार से डेवलपमेंट होगा, तो उसमें कोई भी जानकारी नहीं दी सेस्मिक और सुनामिक हजार्ड्स की। मतलब कि बताया नहीं गया कि कौन से कौन से एरिया हैं जो कि वल्नरेबल हैं, जहां पर सेस्मिक एक्टिविटी का यानी कि किसी भी प्रकार की अर्थक्वेक वगैरह अगर आता है तो वहां पर डैमेज हो ज्यादा हो सकता है, कम हो सकता है, इसका कोई डेटा नहीं दिया गया, कोई डिटेल नहीं दी गई, कोई डिटेल नहीं दी गई कि अगर सुनामी आती है तो फिर यहां पर जो भी चीज डेवलप कर रहे हैं हम लोग, ये इंटरनेशनल एयरपोर्ट डेवलप कर रहे हैं, पावर प्लांट डेवलप कर रहे हैं, तो उस पर क्या इंपैक्ट पड़ेगा, और इंपैक्ट अगर पड़ता है सुनामी आने का तो क्या, क्या प्लानिंग की हुई है जिसके चलते सुनामी को रोका जा सके या इंपैक्ट को कम किया जा सके, राइट, व्यवस्था की जा सके तुरंत ही तुरंत कि जिससे कि बड़ा मेजर डिजास्टर ना हो। तो ऐसी कोई व्यवस्था इन लोगों ने नहीं करी और उसके बारे में कोई डिटेल नहीं दी है, राइट, प्लान के अंदर। इवन ये भी नहीं बताया कि कितने फ्रेश वाटर की रिक्वायरमेंट होगी, राइट, यहां पर कि पानी जो है फ्रेश वाटर जो है समुद्र में तो खारा पानी है, राइट, बट वेरियस प्रोजेक्ट्स वगैरह के लिए फ्रेश वाटर की रिक्वायरमेंट होती है, तो कितना फ्रेश वाटर यहां पर लगेगा उसकी भी कोई डिटेल नहीं दी। प्लस और मोस्ट इंपॉर्टेंट, इस क्षेत्र पर guys giant leatherback turtles रहते हैं, टर्टल की प्रजाति रहती है। इस प्रोजेक्ट के कारण उन टर्टल की प्रजाति के ऊपर क्या इंपैक्ट पड़ेगा इसके बारे में भी कुछ नहीं बताया है। इसके अलावा कोई भी डिटेल नहीं दी है कि कितने पेड़ इस प्रोजेक्ट पर गिराए जाएंगे, यानी कि इस प्रोजेक्ट को बनाने में कितने पेड़ गिराए जाएंगे, राइट, क्योंकि बताया जा रहा है बहुत लाखों की संख्या में पेड़ जो है वो गिरेंगे, बट कोई यहाँ पर बताया नहीं है, क्योंकि यहाँ पर एक तो ट्रॉपिकल फॉरेस्ट हम लोग को देखने को मिलता है, एक बेहतरीन ट्रॉपिकल फॉरेस्ट है, बट उस ट्रॉपिकल फॉरेस्ट को काट कर ही तो ये प्रोजेक्ट एस्टैब्लिश किए जाएंगे, तो उसकी भी जानकारी नहीं दी कि कितने पेड़ गिराने हैं, राइट। और आपको बता दूं इसी पर ही एक कमेटी हमें देखने को मिली है, environment appraisal committee infrastructure one, जो कि ministry of environment forest and climate change के अंडर आती है। इसने सीरियस कंसर्न यानी कि बहुत ही सीरियस चिंताएं जो है वो व्यक्त की हैं, बताई हैं नीति आयोग के इस प्रोजेक्ट से रिलेटेड। कमेटी ने हालांकि अलाउ कर दिया है कि ये प्रोजेक्ट जो है वो उस पर काम शुरू किया जा सकता है, बट कुछ शर्तों के साथ, और ये शर्तें जो है वो बताएंगी एनवायरमेंट इंपैक्ट असेसमेंट, जो कि पूरी प्रोजेक्ट की स्टडी करेगी, लगभग तीन महीनों के अंदर अंदर ये अपनी रिपोर्ट जो है वो प्रस्तुत कर देगी, राइट। तो ये वाली चीज हम लोग को इस प्रकार की देखने को मिली, और कमेटी ने और भी क्या-क्या चिंताएं जो है वो व्यक्त की है, बताया है। तो आपको एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से ये इस पर्टिकुलर खाड़ी के बारे में पता होना चाहिए, इस बे के बारे में पता होना चाहिए, गैलाथिया बे, गैलाथिया बे के बारे में या गैलाथिया खाड़ी के बारे में आपको पता होना चाहिए। ये खाड़ी यहीं पर ही है ग्रेट निकोबार में, ठीक है, ये चीज ध्यान में रखना। ऐसा आ जाएगी गैलाथिया बे कहां पर है तो ग्रेट निकोबार आप ध्यान में रखना। यहीं पर ही बंदरगाह बनाया जा रहा है, राइट। बट प्रॉब्लम यह है कि इस पर्टिकुलर बे पर सबसे ज्यादा जायंट लेदरबैक आते हैं, यानी कि ये टर्टल आते हैं जो कि दुनिया के सबसे बड़े टर्टल्स की गिनती में हम लोग को देखने को मिलते हैं, राइट, जायंट लेदरबैक। तो वो यहां पर आकर अंडे देने के लिए आते हैं, तो काफी इंपॉर्टेंट अंडे देने वाली साइट है ये गैलाथिया बे, और यहीं पर ये डेवलपमेंट हो रहा है, प्रोजेक्ट हम लोग को देखने को मिल रहा है। तो इस प्रोजेक्ट के कारण इन पर्टिकुलर जो टर्टल्स हैं उनको बड़ा नुकसान हो सकता है। तो ये मेजर चिंता जो है वो जताई गई है इस कमेटी के द्वारा। अब देखिए कुछ एक्शन पॉइंट्स हैं जो कि कमेटी के द्वारा दिए गए हैं कि क्या करना चाहिए अभी प्रोजेक्ट के लिए, यानी कि किस प्रकार की प्लानिंग करनी चाहिए। पहले तो उन्होंने कहा कि इंडिपेंडेंट असेसमेंट होना चाहिए टेरेस्ट्रियल और मरीन बायोडाइवर्सिटी का। टेरेस्ट्रियल मतलब कि जमीन, तो वो आइलैंड जो है उस पर किस प्रकार का इकोसिस्टम है, कौन सी कौन सी प्रजाति है, किस प्रकार के प्रोजेक्ट्स हैं, क्या एरिया है, उस प्रोजेक्ट के आने से किसी प्रकार का पोल्यूशन होगा या कोई भी डिस्टर्बेंस होगा तो उसके कारण से Environment को क्या नुकसान पहुंचेगा, तो उस पर एक डिटेल स्टडी होनी चाहिए। एक तो टेरेस्ट्रियल की और दूसरी मरीन की, यानी कि एक्वेटिक इकोसिस्टम की इस प्रोजेक्ट के स्टैब्लिश होने से समुद्र के नीचे रहने वाली जो प्रजाति है उनको क्या प्रभाव पड़ने वाला है। साथ ही साथ ड्रेजिंग का इंपैक्ट क्या होगा उसकी भी स्टडी करनी है। अब ड्रेजिंग क्या होता है, देखो कोई भी प्रोजेक्ट जब स्टैब्लिश होता है तो गड्ढा वगैरह किया जाता है, नहीं कि अगर बिल्डिंग को खड़ा करना है तो नीचे उसका बेस भी स्ट्रॉन्ग करना है, गड्ढा भी करना होगा। तो जब यहाँ पर पोर्ट जब बनाया जाएगा तो समुद्र के कुछ एरिया के अंदर जो सी बेड जो होती है ना, सी बेड यानी कि समुद्र का पानी है उसके नीचे वाली जो जमीन है, राइट, तो वहां पर गड्ढा वगैरह किया जाएगा या वहां पर थोड़ी छेड़छाड़ होगी किसी, किसी प्रकार की, राइट, क्योंकि स्पेशली गड्ढा ही किया जाएगा वैसे तो, तो उसके करने से कोई नुकसान तो नहीं पहुंचने वाला है, राइट, तो इसकी प्रॉपर स्टडी करना है। पोर्ट जो ऑपरेट करेगा, राइट, पोर्ट का ऑपरेशन किस प्रकार से होगा उसकी स्टडी करना है, इंक्लूडिंग ऑयल स्पिल्स ऑल्सो, कि वहां पर जब प्रोजेक्ट जब स्टैब्लिश होगा या आने वाले समय में अगर ऑपरेट करना शुरू भी हो जाएगा, यानी कि ये पोर्ट वगैरह सब कुछ काम अच्छा चल रहा है, कोई दुर्घटना होती है जिसके कारण से अगर तेल वहां पर गिर जाता है, फैल जाता है उस जगह पर तेल, तो क्या व्यवस्था की जाएगी कि तुरंत जो है वो, अ, मतलब तेल को वहां से हटाया जाए, तेल को निकालने के लिए कुछ व्यवस्था की जा रही है कि नहीं जा रही, कुछ अलग से टीम को, अ, एस्टैब्लिश किया है कि नहीं किया, क्योंकि तेल गिरना मतलब बहुत बड़ी दिक्कत आ जाती है एक्वेटिक इकोसिस्टम को, क्योंकि तेल के कारण जो उनको जो ऑक्सीजन की आवश्यकता होती है, उनको जो मतलब गैसेस वगैरह की आवश्यकता होती है जीने के लिए, वो पूरा ब्लॉक हो जाता है, राइट, पूरी तरह से आपको पता ही है, राइट, तो उनके लिए काफी नुकसान हो जाता है। हजारों की लाखों की संख्या में कई बार तो प्रजातियों की मृत्यु हो जाती है ऑयल स्पिल के कारण। स्टडी करने की आवश्यकता है, जैसे कि for example environment impact assessment की रिपोर्ट आई और मना कर दी कि नहीं इस क्षेत्र पे पोर्ट बंदरगाह जो है वो नहीं बनाया जा सकता, क्योंकि उस क्षेत्र पे आप जानते हैं कि टर्टल्स वगैरह हम लोग को देखने को मिलते हैं कि टर्टल्स की प्रजाति जो है वो लुप्त होने का रिस्क है, टर्टल्स के डिस्टर्ब होने का रिस्क है, या फिर वहां पर बहुत ज्यादा पेड़ गिराएंगे तो ये फलाना रिस्क आ सकता है। वो बताएगी आगे चल के ईआईए हम लोग को जब अपनी रिपोर्ट ये प्रस्तुत करेगी, तो ईआईए की रिपोर्ट जब हम देखेंगे इस प्रोजेक्ट को लेकर, तो अगर ईआईए ने ऐसा कुछ बोल दिया कि नहीं ये प्रोजेक्ट एस्टैब्लिश नहीं होगा, तो फिर अभी से ही प्लानिंग करो कि कौन सी दूसरी ऑल्टरनेटिव जगह पर ये प्रोजेक्ट शुरू किया जा सकता है वहीं पर ही, राइट, कि जहां पर नुकसान ना हो, तो अभी से देखना शुरू करो दूसरी साइट्स को, तो ये कहा गया है। इवन ये भी कहा गया है कि किस क्षेत्र पर कितनी सेस्मिक एक्टिविटीज हो सकती है, यानी कि अर्थक्वेक के चांसेस या अर्थक्वेक से होने वाले नुकसान जो है वो किस क्षेत्र पे कितने हो सकते हैं, उस हिसाब से पूरी प्लानिंग रखो। डिजास्टर मैनेजमेंट प्रॉपर होना चाहिए। सुनामी हजार्ड मैप भी तैयार करो, मतलब कि सुनामी अगर आती है तो किस क्षेत्र में कितना नुकसान होगा, राइट, तो उसका पूरा मैप तैयार करना है, राइट। लेबर्स की डिटेल, लेबर कैंप्स की डिटेल और उनकी रिक्वायरमेंट की डिटेल भी उसको रखना है, मेंशन करना है, प्लानिंग उसकी ऐसी होनी चाहिए।
असेसमेंट क्यूमुलेटिव इंपैक्ट का रखना है, राइट, यानी कि प्रॉपर हर, हर तरीके का, मतलब, और अगर एकदम ज्यादा भी इंपैक्ट होता है, राइट, जैसे कि अभी बताया गया कि जैसे कि अगर डिजास्टर जो होगा तो जैसे इन्होंने मेंशन किया कि 10 करोड़ की प्रॉपर्टी का नुकसान होने की संभावना है या 10 करोड़ रुपए का नुकसान होगा अगर यहाँ पर किसी प्रकार का डिजास्टर आता है, सुनामी आती है, अर्थक्वेक आता है, तो आप 10 नहीं उसको 100 करोड़ की तरह काम करके चलो कि 100 करोड़ का नुकसान होगा तो फिर आप कैसे मैनेज करोगे, तो इस प्रकार के असेसमेंट लेकर चलो। तो ये चीज यहाँ पर बताई गई। हाइड्रो जियोलॉजिकल स्टडी कंडक्ट करनी है और उसका इंपैक्ट क्या होगा पानी पर, राइट, तो वो वाली स्टडी देखनी है क्योंकि पानी है पूरा वहां पर, तो किसी वजह से अगर पानी दूषित होता है तो फिर क्या लिए जाएंगे। और इवन जैसे कि वहां पर प्रोजेक्ट्स वगैरह जो शुरू हो रहा है तो उसका जो भी वेस्ट वगैरह एफ्लुएंट वगैरह जो हम लोग को देखने को मिलेगा, जो बाहर निकलेगा, जैसे पावर प्लांट है उससे निकलेगा एफ्लुएंट, राइट, वेस्ट वाटर वगैरह निकलेगा, तो उसको स्टोर करने की क्या व्यवस्था की हुई है, राइट, तो ये सब चीजें भी को भी बताना है। प्रॉपर प्लानिंग होगी तो ये पूरे Environment के जितने भी फैक्टर्स हैं सबको ध्यान में रखते हुए करनी है, राइट। तो ये चीज जो है वो इनके द्वारा बताई गई है। और कंजर्वेशन की क्या आवश्यकता है, संरक्षण की क्या आवश्यकता है, तो देखो इकोलॉजिकल सर्वे पिछले कुछ सालों में हमें ये नंबर्स दिखा रहे हैं कि बता रहे हैं, मतलब ये डेटा बता रहे हैं कि नई स्पीसीज के जो नई प्रजातियां जो है उनके नंबर जो है वो घटते जा रहे हैं। इसमें क्रिटिकली एंडेंजर्ड निकोबार श्रीयू हम लोग को देखने को मिलती है, ग्रेट निकोबार क्रेक है, निकोबार फ्रॉग है, निकोबार कैट स्नेक है, और न्यू स्किन लिपिनिया एसपी इसको कहा जाता है, नया लिजार्ड, डिबामस एसपी, और एक स्नेक हम लोग को लाइकोडॉन एसपी देखने को मिलता है, राइट। तो इस, इस मतलब इसको जानना जरूरी है कि इनके नंबर्स कितने हैं और अगर प्रोजेक्ट के कारण अगर कुछ नुकसान पहुंचता है तो इनको कितना नुकसान होगा, राइट। तो ये भी बहुत जरूरी है और इसलिए इनके संरक्षण की आवश्यकता यहाँ पर बताई गई है, राइट, इंपॉर्टेंस इसके बारे में देखा बताई गई। तो ये था पूरा ओवरऑल टॉपिक जिसकी एक अच्छी जानकारी आप लोग को होनी चाहिए। अब नासा के ओसिरिस रेक्स मिशन की अगर हम बात करें तो ये वाला टॉपिक भी रिपीटेड है। तो 11 मई को नासा का Osiris origins spectral interpretation resource identification security regolith explorer Osiris Rex spacecraft, जो कि किसका है, नासा का है। तो ये बेसिकली एस्टेरॉइड बेनू से जो है वो उसने उड़ान भर ली है, एस्टेरॉइड बेनू से, बेनू से, और ये 2 ईयर की जर्नी कवर करके कंप्लीट करके धरती पर वापस आ जाएगा। तो नासा का ओसिरिस रेक्स मिशन जो है वो क्या है, इस चीज को समझो क्योंकि ये मिशन बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। ओसिरिस रेक्स जो है वो नासा का पहला मिशन है जो कि नियर अर्थ एस्टेरॉइड पर विजिट करने वाला है, या मतलब हो चुकी है इसकी विजिट, पहुंच गया है, वापस आने, वापस उसने उड़ान भर ली है धरती में आने के लिए। तो नियर अर्थ एस्टेरॉइड, तो ऑब्वियसली बात है स्पेस में काफी सारे एस्टेरॉइड होते हैं, बड़े-बड़े चट्टान होते हैं जो घूम रहे होते हैं स्पेस में। तो ये धरती के पास एक बड़ा सा एस्टेरॉइड है, तो वहां पर ये गया है। ये क्या करने गया है, उस एस्टेरॉइड के सरफेस की स्टडी करने और वहां का सैंपल कलेक्ट करके ये वापस आएगा, राइट। पूरे सरफेस को देखेगा, चेक कर, करेगा, इसने पूरा आकलन वैसे कर लिया है और वहां से सैंपल कलेक्ट करके ये ला रहा है नीचे धरती में, राइट। एस्टेरॉइड का सैंपल कलेक्ट करके ला रहा है। अब आप बोलोगे सर ये एस्टेरॉइड का सैंपल कलेक्ट करके जब नीचे आएगा तो उससे क्या हम लोग खोज कर सकते हैं, क्या पता लगा सकते हैं? तो देखो गाइस, ये जो एस्टेरॉइड है जो धरती के पास घूम रहे हैं, राइट, तो माना जाता है कि ये ऐसे एस्टेरॉइड हैं जो जब धरती का जन्म हुआ था, जब धरती बनी थी, ये प्लैनेट हमारा बना था, तो उस समय के हैं ये। और इनके, इनके अगर यानी कि इनको अगर हमारे साइंटिस्ट रिसर्चर स्टडी करते हैं तो और बेहतर तरीके से हम लोग अपने प्लैनेट को समझ पाएंगे, राइट। तो ये इस चीज के लिए अक्टूबर 2020 में स्पेसक्राफ्ट जो है इसने एस्टेरॉइड बेनू को टच कर लिया था, राइट। एस्टेरॉइड पर ये चला गया था और वहां से इसने सैंपल्स कलेक्ट किया, डस्ट, पेबल्स यानी कि वहां की गिट्टी मिट्टी वगैरह ये सब कलेक्ट करके लेकर आ रहा है। और मिशन जो है ये लॉन्च हुआ था 2016 में। अब ये वापस आ रहा है 2 साल में, यहाँ पे आ जाएगा धरती में। एस्टेरॉइड बेनू के बारे में थोड़ी सी चर्चा करें गाइस, तो बेनू बेसिकली एक एंशिएंट एस्टेरॉइड हम लोग को देखने को मिलता है, इसी की स्टडी करने के लिए मिशन गया था, राइट। एंशिएंट समय का एस्टेरॉइड है, राइट। और इसमें ज्यादा चेंज नहीं हुआ है, यानी कि साइंटिस्ट रिसर्चर का कहना है कि जैसे जिस प्रकार से धरती में चेंज हुआ है इतने समय के बाद, इसमें कोई ज्यादा चेंज नहीं हुए हैं इतने सालों बाद भी, राइट। इसका मतलब यह है कि इसके सरफेस के नीचे कुछ केमिकल्स हैं, कुछ रॉक्स हैं जो कि उस समय के हैं जिस समय हमारी धरती बनी थी और इवन ये पूरा सोलार सिस्टम बना था, राइट। इसलिए साइंटिस्ट और रिसर्चर जो है वो काफी इंटरेस्टेड है इस एस्टेरॉइड को स्टडी करने में, क्योंकि उसको स्टडी करके क्लू मिल सकता है कि हमारी, हमारा सूर्य, हमारी धरती और दूसरे प्लैनेट जो है वो कैसे बने हैं, इस पर्टिकुलर पूरे सोलार सिस्टम का जन्म कैसे हुआ है, राइट। सो फार हमें बेनू के बारे में जो पता है उसकी अगर हम लोग बात करें तो बी टाइप एस्टेरॉइड है ये। इसका मतलब है कि इसके अंदर काफी भारी मात्रा में कार्बन और दूसरे मिनरल्स भी मौजूद हैं। और आपको बता दें कि हाई कार्बन कंटेंट के कारण कि एस्टेरॉइड पर जो भी मतलब सूर्य की लाइट पड़ती है इस एस्टेरॉइड पर, तो उसका 4% ये वापस रिफ्लेक्ट कर देता है, जो कि काफी ज्यादा कम है। अगर बात करें वीनस की, तो वीनस के ऊपर जो सूर्य की लाइट पड़ती है उसका वीनस 65% रिफ्लेक्ट बैक कर देता है, और हमारी धरती पर जो सूर्य की लाइट पड़ती है उसको हम 30% जो है वो रिफ्लेक्ट कर देते हैं, राइट। वापस रिफ्लेक्ट, रिफ्लेक्शन इसका हम लोग को देखने को मिलता है 30% का। तो ये था बेसिक से फैक्ट है, ये बस ध्यान में रखो। बेनू नाम का एक नियर अर्थ एस्टेरॉइड है जिसकी स्टडी करने के लिए 2016 में एक मिशन लॉन्च हुआ था, जो कि था नासा का पहला मिशन नियर अर्थ एस्टेरॉइड को सर्वे करने का, उसकी स्टडी करने का और सैंपल कलेक्ट करने का, मोस्ट इंपॉर्टेंट, राइट। तो इस मिशन का नाम है ओसिरिस रेक्स मिशन, ठीक है। तो ये चीज आप ध्यान में रखिएगा, 2 साल बाद धरती में ये आ जाएगा, फिर अपन बात करेंगे आगे चल के चर्चा, तब तक तो आपका सिलेक्शन भी हो जाएगा, राइट। सिविल सर्विसेज क्रैक कर चुके होंगे आप लोग। तैयारी ऐसी करो कि आपका जो ये अगला अटेम्प्ट हो वो आपका आखिरी अटेम्प्ट हो, डायरेक्ट आईएएस की पोस्ट मिले या जो भी आप आईपीएस या जो भी ड्रीम करते हैं उसकी पोस्ट मिले आपको, और नौबत ही ना आए अगली बार तैयारी करने की किसी भी प्रकार से।
ठीक है, तो इस तरीके से हार्डकोर तैयारी करो। अब integrated development of horticulture, horticulture का इंटीग्रेटेड डेवलपमेंट का एक मिशन हम लोग को देखने को मिल रहा है, इस पर हम लोग चर्चा करेंगे। Ministry of agriculture and farmers welfare ने प्रोवाइड किया है और एलोकेट किया है 2250 करोड़ रुपए 2021-22 के लिए इस मिशन के लिए, mission for integrated development of horticulture. तो ये मिशन क्या है इसके बारे में समझते हैं थोड़ा। ये स्कीम है जिसके थ्रू हम लोग हमारी कंट्री के अंदर इंडिया का जो हॉर्टिकल्चर सेक्टर है उसको डेवलप कर रहे हैं, उसको ग्रो कर रहे हैं। सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम है ये, जिसमें vegetable, fruits, roots, tuber crops, aromatic plants, flowers, spices, bamboo, coconut, cashew, cocoa, तो ये पूरी चीजें जो है वो हम लोग, अ, जो है वो, अ, डेवलप कर रहे हैं, ग्रो कर रहे हैं हमारी कंट्री में, इसके प्रोडक्शन को इंक्रीज कर रहे हैं, राइट। ये प्रोवाइड कराता है टेक्निकल और, अ, अ, टेक्निकल सपोर्ट और एडवाइस स्टेट हॉर्टिकल्चर मिशन के लिए, राष्ट्रीय कृषि विकास योजना के लिए, सैफरॉन मिशन और national mission for sustainable agriculture के लिए। ये जो मिशन है गाइस, ये ministry of agriculture and farmers, farmer welfare government of India के अंडर हमें देखने को मिलता है। इस मिशन के तहत सर, सरकार जो है, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया जो है वो 85% टोटल आउटले इस प्रोग्राम का वो कंट्रीब्यूट करती है, यानी कि जो खर्चा होगा वो 85% उठाया जाएगा सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा, राइट। सिवाय नॉर्थ ईस्ट को छोड़कर, क्योंकि नॉर्थ ईस्ट में और हिमालयज में वहां पर सरकार जो है वो 100% कंट्रीब्यूट करेगी नॉर्थ ईस्ट स्टेट्स में और हिमालयन स्टेट्स में, और बाकी रिमेनिंग 15% जो बचता है वो स्टेट गवर्नमेंट इस प्रोजेक्ट के लिए कंट्रीब्यूट कर रही है, राइट। तो ये एक प्रोजेक्ट है जिसके बारे में आपको पता होना चाहिए। कुछ और स्कीम जो है वो उसके तहत NHM national horticulture mission, horticulture को लेकर, और horticulture mission for north east and Himalayan state, national bamboo mission है, नेशनल हॉर्टिकल्चर बोर्ड है, कोकोनट डेवलपमेंट बोर्ड है, सेंट्रल इंस्टीट्यूट फॉर हॉर्टिकल्चर हमें देखने को मिलता है, इसके सब स्कीम है ये। अब गाइस डिस्कस करेंगे काजीरंगा एनिमल कॉरिडोर के बारे में। तो देखो अभी ये टॉपिक न्यूज में इसलिए आया है क्योंकि कुछ केसेस ऐसे सामने आए हैं कि काजीरंगा नेशनल पार्क और टाइगर रिजर्व के इको सेंसिटिव जोन पर हम लोग को देखने को मिल रहा है कि कंस्ट्रक्शन एक्टिविटीज चल रही हैं, खुदाई वगैरह चल रही है, फॉरेस्ट लैंड को, जंगल की जमीन को क्लियर किया है, वहां पे डिफॉरेस्टेशन हुआ है, राइट। यानी कि ऐसे एरिया पर जहां जो ऑलरेडी इको सेंसिटिव जोन में है, और मैंने आपको याद आ रहा होगा अभी 3-4 क्लासेस पहले ही इको सेंसिटिव जोन के बारे में डिस्कस करवाया है, जिसमें हमने कवर किया था कि जैसे कि मान के चलो कि ये वाला जो सर्कल वाला एरिया है ये, अ, टाइगर रिजर्व है, ठीक है। अब इस टाइगर रिजर्व के 10 किलोमीटर के एरिया जो होता है, यानी कि उसको मतलब ऐसा नहीं है कि सभी tiger reserve eco sensitive zone में आ जाएंगे, वो नोटिफाई करती है ministry of environment forest and climate change, वो बताती है, वो घोषित करती है कि कौन सा एरिया जो है वो इको सेंसिटिव जोन में आएगा या नहीं आएगा, है कि नहीं। तो जो भी एरिया इको सेंसिटिव जोन में आ जाता है, यानी कि जिस भी एरिया को प्रोटेक्शन दी जाती है, उस एरिया से 10 किलोमीटर के एरिया तक, 10 किलोमीटर के एरिया तक किसी भी प्रकार की एक्टिविटी नहीं होगी, ना वहां पर कंस्ट्रक्शन एक्टिविटी होगी, ना कोई प्रोजेक्ट वहां पर अलाउ किया जाएगा। तो बहुत ही रिस्ट्रिक्टेड एरिया होता है, राइट। क्यों होता है? क्योंकि वहां पर मौजूद जो प्लांट्स की, एनिमल की स्पीसीज है, उनको प्रोटेक्शन देने के लिए होता है ये वाला, राइट, इको सेंसिटिव जोन। तो बताया जा रहा है कि यहां पर कंस्ट्रक्शन एक्टिविटी शुरू हो गई है, राइट, इको सेंसिटिव जोन होने के बावजूद, और यहां पर एटलीस्ट तीन एनिमल कॉरिडोर्स हम लोग को देखने को मिलते हैं। और even honourable supreme court of India के द्वारा भी यही चीज कहा गया था 2019 में एक ऑर्डर के थ्रू कि किसी भी प्रकार की नई कंस्ट्रक्शन एक्टिविटी परमिट नहीं की जाएगी प्राइवेट लैंड पर जो कि एनिमल कॉरिडोर का पार्ट है। और ऐसे नौ एनिमल कॉरिडोर को आइडेंटिफाई किया हुआ है और बताया गया था कि इस नौ एनिमल कॉरिडोर के पास अगर किसी भी प्रकार की प्राइवेट जमीन भी है, राइट, किसी प्राइवेट ओनर की प्रॉपर्टी भी है, तो उस पर भी किसी भी प्रकार का कंस्ट्रक्शन, किसी प्रकार की एक्टिविटी जो है वो वहां पर नहीं परमिट की जाएगी। तो ये चीज भी ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट के द्वारा कही गई थी। आपको बता दें एनिमल कॉरिडोर क्या होता है, तो आसान भाषा में एनिमल कॉरिडोर को समझने के लिए ध्यान दीजिएगा इस चीज पर कि जैसे कि एक एरिया जहां पर एलिफेंट रहते हैं, ठीक है, एक जंगल का एरिया जहां पर एलिफेंट रहते हैं, उसके बीच में कुछ स्पेस को छोड़कर दूसरा एरिया जहां पर एलिफेंट रहते हैं, तो एलिफेंट के दो हैबिटेशन हम लोग को देखने को मिल रहे हैं, हैबिटेशन साइट, बट बीच का एरिया जो है वो छूटा हुआ है, तो कुछ एलिफेंट जो है वो इस एरिया को क्रॉस करके, इस बीच के एरिया को क्रॉस करके अपनी दूसरी हैबिटेशन साइट पर एंटर करते हैं। तो ये जो बीच वाला एरिया जो होता है ना, जिस पर चलकर एलिफेंट जो है वो अपने एक कॉरिडोर से दूसरे कॉरिडोर पर जाते हैं, या फिर जो भी प्लांट और एनिमल की स्पीसीज इस प्रकार से मूव करती है, तो इस एरिया को हम लोग एनिमल कॉरिडोर कहते हैं। ठीक है, बात समझ में आई एनिमल कॉरिडोर होता क्या है, तो ये चीज थोड़ी सी ध्यान में रखना एनिमल कॉरिडोर से रिलेटेड। और वाइल्ड लाइफ या फिर एनिमल कॉरिडोर इसको हम लोग बोलते हैं, ये सेफ पैसेज इंश्योर करता है एनिमल्स का उनके दो आइसोलेटेड हैबिटेट्स के बीच में, यानी कि दो जगह जहां पर वो निवास करते हैं उसके बीच में एक सेफ पैसेज होता है जहां जो कि उनको अपने दूसरे एरिया तक कनेक्ट करने पर मदद करता है। वही चीज जो मैंने भी आपको समझाई थी। और कॉरिडोर जो होते हैं वो मेनली दो प्रकार के होते हैं, एक फंक्शनल होता है और एक स्ट्रक्चरल होता है। फंक्शनल नाम से ही समझ में आ रहा है, वो कॉरिडोर फंक्शनल है, मतलब कि वहां पर स्पीसीज, एनिमल की स्पीसीज जो है वो मूवमेंट करती है, वहां पर मूवमेंट लगातार हम लोग को देखने को मिलता है एनिमल की स्पीसीज का, तो वो फंक्शनल कॉरिडोर हो गया। एक होता है स्ट्रक्चरल कॉरिडोर, इसमें होता क्या पता है, ये ऑटोमेटिक बन जाते हैं। ठीक है, इसमें हम लोग को देखने को मिलता है कि ये जो स्ट्रक्चरल कॉरिडोर है, जैसे कि एक, एक रोड गुजर रही है, ठीक है, अब यहां पर एक बड़ा सा पेड़ है, ठीक है, अब ये पेड़ जो है वो इतना बड़ा है, इसकी कुछ शाखाएं जो है वो दूर दूर तक जो है वो जा रही है, ऊपर से ऊपर से फैल रही है, मतलब कि नीचे से गाड़ी वगैरह निकल जाए और ऊपर से इसकी कुछ शाखा वगैरह जो है वो चली गई, तो इसमें बैठ के बंदर जो है वो क्रॉस कर सकता है इसके थ्रू, राइट, मतलब कि बिना नीचे से गुजरे या नीचे भी हो सकता है, क्वाइट पॉसिबल कि यहां पर भी कुछ बन गया ऑटोमेटिकली, यानी कि नेचुरली पूरी चीजें जो है वो बन गई, ऐसा स्ट्रक्चर बन गया जिसके थ्रू एनिमल्स जो है वो मूव कर पा रहे हैं। और ये नेचुरल भी हो सकता है और आर्टिफिशियल भी हो सकता है, राइट। आर्टिफिशियल भी ऐसे स्ट्रक्चर जो है वो बनाए जा सकते हैं जिस पर एनिमल्स जो है वो मूव करके क्रॉस कर सके, राइट, अपने एक हैबिटेट से दूसरे हैबिटेट पर जा सके, ठीक है। तो ये वाली चीज स्ट्रक्चर मतलब कि कुछ स्ट्रक्चर बना, स्ट्रक्चर बनाया है, राइट। तो ये वाली चीज हम लोग को देखने को मिलती है। और जब भी स्ट्रक्चरल कॉरिडोर अफेक्ट होता है ह्यूमन के कारण या किसी एक्टिविटी के कारण, कारण तो हमें देख, देखने को मिलता है कि फंक्शनल कॉरिडोर भी ऑटोमेटिकली चौड़ा हो जाता है, वाइड हो जाता है फंक्शनल कॉरिडोर, क्योंकि एनिमल्स का जो है वो आना जाना मूवमेंट जो है वो कंटिन्यूअस पर होने लगता है, राइट, दू-, दूसरी जगहों से। तो ये वाली चीज हम लोग को देखने को मिलती है। तो सिंपल सी चीज है, इसके बारे में आपको आइडिया होना चाहिए। अब काजीरंगा एनिमल कॉरिडोर की बात करें गाइस, तो एक स्पेशल कमेटी बनाई गई थी ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट के द्वारा। इस कमेटी ने जब अपनी प्रस्तुत करी थी रिपोर्ट तो उसने रिकमेंड किया था कि 9 एनिमल कॉरिडोर जो काजीरंगा नेशनल पार्क में हमें देखने को मिलते हैं तो उसका डिलीनिएशन करना है, मतलब कि उस कॉरिडोर को मतलब इंश्योर करना है कि उसे बड़ा करना है या घटाना है, वो डिपेंड करेगा कि वहां पर किस प्रकार की एनिमल की प्रजाति जो है उसका मूवमेंट कितना हम लोग को देखने को मिल रहा है, तो उस अकॉर्डिंग उस एरिया को जो है वो, अ, मतलब उस एरिया को बढ़ाओ या घटाओ, तो उस पर स्टडी करो। तो ये इसने रिपोर्ट जो है वो अपनी प्रस्तुत करी थी। तो 9 आइडेंटिफाइड एनिमल कॉरिडोर्स हैं। तो आसाम के नागांव जिले में अमगुरी, बागोरी, चिरांग, देवसुर, हरमाती, हाटी डंडी और कंचनजुरी और गोलाघाट जिलों में हल्दीबाड़ी और पनबारी गलियारे स्थित हम लोग को देखने को मिलते हैं। तो ये वाली चीज है, इसके बारे में आप लोग को एक जनरल सा आइडिया होना चाहिए इस चीज के बारे में, राइट। और 9 कॉरिडोर जो है जो ऑलरेडी एग्जिस्ट करते हैं, तो ये फंक्शनल कॉरिडोर के तौर पर हमें देखने को मिलते हैं, बट रिकमेंडेशन के अको-, अकॉर्डिंग ये कॉरिडोर जो है स्ट्रक्चरल और फंक्शनल दोनों की तरह ही एक्ट करते हैं, वो नीड्स के ऊपर डिपेंड करता है। रिपोर्ट ने सजेस्ट किया है कि स्ट्रक्चरल कॉरिडोर जो है वो बिल्कुल फ्री कर दिया जाए सभी, अ, ह्यूमन डिस्टर्बेंस से, राइट, यानी कि जितने भी ह्यूमन डिस्टर्बेंस होते हैं स्ट्रक्चरल कॉरिडोर में, वहां पर किसी प्रकार का ह्यूमन डिस्टर्बेंस नहीं होना चाहिए, एक्सेप्ट फॉरेस्ट्री और वाइल्ड लाइफ मैनेजमेंट प्रैक्टिस के अलावा, यानी कि वाइल्ड लाइफ और, और फॉरेस्ट्री मैनेजमेंट की जो प्रैक्टिस होती है जहां पर ऑफिशियल वगैरह जाकर वहां पर निगरानी करते हैं, देखते हैं, चेक करते हैं हैबिटेट को, तो सिर्फ उस चीज को छोड़कर बाकी किसी भी प्रकार की ह्यूमन, अ, ह्यूमन का वहां पर वो नहीं होना चाहिए डिस्टर्बेंस, राइट। और इसके अलावा और ये चीज बोली गई कि फंक्शनल कॉरिडोर जो है जो कि काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं, अ, जब अगर स्ट्रक्चरल कॉरिडोर डिस्टर्ब हो जाता है तो उनको भी समय-समय पर रेगुलेट करते रहना चाहिए, राइट। और उसके ऊपर रिस्ट्रिक्शंस लगानी चाहिए कि किसी भी प्रकार का वहां पर अगर टोपोग्राफी में या किसी भी जगह मतलब फिजियोग्राफी में अगर कोई चेंज हो रहा है उस जगह की, तो वहां पर चेक करते रहना चाहिए। अगर कुछ स्ट्रक्चर चेंज हो रहा है तो उसको फिर रिपेयर करके बना दो, राइट, वैसा स्ट्रक्चर जो है वो क्रिएट कर दो। बाकी एनिमल कॉरिडोर की क्या आवश्यकता है तो आपको पता ही है गाइस कि ये कॉरिडोर काफी क्रूशियल होते हैं राइनोस के लिए, एलिफेंट्स के लिए, टाइगर्स, डियर और दूसरे एनिमल्स के लिए।
राइट। जैसे कि जब भी काजीरंगा के अंदर बाढ़ वगैरह आ जाती है तो उनको निकलने में, उनको बचने, मतलब उस जगह से बचने में मदद करते हैं ये सब कॉरिडोर, राइट। मानसून के महीने में स्पेशली सेफ्टी के लिए काफी ज्यादा होते हैं। और इवन राइनोज वगैरह जो होते हैं वो कई बार आपने, अ, फोटोज वगैरह भी देखी होगी, पेपर पे आती है कि आसाम में जब बाढ़ वगैरह आ जाती है तो राइनोज वगैरह जो है वो उ-, हिल पे चले जाते हैं, थोड़े से ऊंचाई वाले एरिया पे चले जाते हैं, राइट। तो हिल हम लोग को देखने को मिलती है कार्बी एंगलोंग डिस्ट्रिक्ट पर, राइट, तो वहां पर हैं। और वहीं पर हाईवेज वगैरह हम लोग को देखने को मिलता है सदर्न बाउंड्री में टाइगर रिजर्व के। तो ये सब एनिमल कॉरिडोर उनकी मदद करते हैं, यानी कि उन जानवर के प्रोटेक्शन के लिए भी होते हैं, उनकी सेफ्टी के लिए भी होते हैं। फिर बारिश जैसे ही खत्म होती है तो ये जानवर जो है वो उसी कॉरिडोर का यूज करते हुए अपने अपने ग्रासलैंड्स पर पहुंच जाते हैं दोबारा से। काजीरंगा नेशनल पार्क और टाइगर रिजर्व की बात करें गाइस तो आसाम में ये लोकेटेड है। 42,996 हेक्टेयर का एरिया इसका हम लोग को देखने को मिलता है। सिंगल लार्जेस्ट अनडिस्टर्ब्ड हम लोग को ये एरिया ब्रह्मपुत्रा वैली का फ्लड प्लेन, प्लेन हम लोग को देखने को मिलता है। और इसे नेशनल पार्क 1974 में डिक्लेयर किया गया था। टाइगर रिजर्व 2007 से डिक्लेयर किया हुआ है। यूनेस्को की वर्ल्ड हेरिटेज साइट भी है ये, जिसे 1985 में घोषित किया गया था। एक इंपॉर्टेंट, अ, बर्ड का एरिया है, बर्ड लाइफ इंटरनेशनल के द्वारा इसको रिकॉग्नाइज किया गया है। वन हॉर्न राइनोसोरस यहाँ पर रहते हैं, पूरे दुनिया भर में सबसे ज्यादा वन हॉर्न राइनोसोरस यहीं पर ही पाए जाते हैं। और साथ ही साथ पोबीतोरा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी, जहां पर सबसे ज्यादा हाईएस्ट डेंसिटी हम लोग को वन हॉर्न राइनोस की देखने को मिलती है पूरे दुनिया भर में, और दूसरे हाईएस्ट नंबर राइनोस के जो है वो आसाम के अंदर काजीरंगा नेशनल पार्क में हमें देखने को मिलते हैं। तो सबसे ज्यादा rhinoceros Pobitora wild life sanctuary में है और उसके बाद फिर हम लोग को काजीरंगा नेशनल, अ, पार्क में सबसे ज्यादा राइनोसोरस देखने को मिलते हैं। नेशनल हाईवे 37 यहाँ से होकर गुजरता है इस पर्टिकुलर पार्क के एरिया से। और 250 से भी ज्यादा वाटर बॉडीज हम लोग को यहाँ पर देखने को मिलती है, जैसे कि कुछ छोटा-छोटा एरिया, लेक वगैरह, लेक भी नहीं कहेंगे उससे थोड़ा सा छोटा वगैरह एरिया, तो ऐसी छोटी-छोटी सी वाटर बॉडीज यहाँ पर बड़ी हुई, बनी हुई हैं, राइट, हम लोग को देखने को मिलती है। दिप्लू नदी है वो यहीं से ही होकर गुजरती है। दूसरे और नेशनल पार्क जो आसाम के अंदर है, नाम याद रखिएगा, Dibru Saikhowa national park, Manas national park, Nameri national park, Rajiv Gandhi Orang national park. क्योंकि इस प्रकार के क्वेश्चन आ जाते हैं कि ये फलाना नेशनल पार्क कहाँ पर है, तो आपको स्टेट याद रखनी है। अब बात करेंगे हम लोग पोस्ट डेवोल्यूशन रेवेन्यू डेफिसिट के बारे में। तो ये है क्या पोस्ट डेवोल्यूशन रेवेन्यू डेफिसिट? तो मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस ने रिलीज करी है दूसरी monthly instalment post devolution revenue deficit grant की। 9,871 करोड़ रुपए की ये बताई जा रही है और 2021-22 के लिए इसे रिलीज किया गया है 17 राज्यों को। तो ये वाली चीज हम लोग को देखने को मिल रही है। कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स की अगर हम लोग बात करें पोस्ट डिवोल्यूशन रेवेन्यू डेफिसिट के बारे में, तो केंद्र जो है guys post devolution revenue deficit grant provide करती है राज्यों को, और इसके बारे में बाकायदा हमारे इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के आर्टिकल 270 2025 में देखने को मिलता है। ग्रांट जो रिलीज किए जाते हैं वो फाइनेंस कमीशन के रिकमेंडेशन के आधार पर ग्रांट रिलीफ रिलीज किए जाते हैं। ग्रांट तो समझते होगे ना, ग्रांट क्या होता है? सहायता, यानी कि एक्स्ट्रा पैसे वगैरह, एड वगैरह जो है वो प्रोवाइड किया जा रहा है राज्यों को, एक्स्ट्रा पैसे प्रोवाइड कर रही है केंद्र कि जिससे कि राज्य अपने खर्चे वगैरह जो है वो फुलफिल कर सकें। और ये मंथली इंस्टॉलमेंट में प्रोवाइड किया जाता है जिससे कि रेवेन्यू अकाउंट्स में जो गैप आते हैं राज्यों के, तो उसको वो जो है वो इस पर्टिकुलर ग्रांट के थ्रू जो है वो, वो ठीक कर सकें, राइट, गैप वगैरह को जो है वो फिल कर सकें, राइट, यानी कि उनके खर्चे वगैरह जो है वो उठा सकें इस पर्टिकुलर पैसों से। फिफ्टीन फाइनेंस कमीशन ने रिकमेंड किया था post devolution revenue deficit grant को, और उस समय बताया गया था कि लगभग तीन ट्रिलियन रुपए, थ्री ट्रिलियन रुपीस पांच सालों के पीरियड में 2026 तक जो है वो ग्रांट के तौर पर, पोस्ट डिवोल्यूशन के तौर पर प्रोवाइड कराने हैं राज्यों को, राइट। और अगले साल जो स्टेट्स को ये ग्रांट ऑफर किया जाएगा, रेवेन्यू डेफिसिट ग्रांट ऑफर किया जाएगा, वो बताया जा रहा है कि 2022 में अगले साल जो है वो 17 राज्यों को ग्रांट ऑफर किया जाएगा, फिर धीरे-धीरे करके 2026 तक जो है वो सिर्फ 6 ही राज्यों को ग्रांट प्रोवाइड करने की बात की गई है। और जो भी एलिजिबिलिटी होगी स्टेट्स की इस प्रकार के ग्रांट को रिसीव करने की, राइट, और कितना उनको ग्रांट प्रोवाइड किया जाएगा, ये कमीशन, फाइनेंस कमीशन जो है वो डिसाइड करेगी किस आधार पर कि उनका रेवेन्यू और एक्सपेंडिचर, राइट, उनके खर्चे और उनकी इनकम वगैरह जो है उसमें कितना डिफरेंस है, उसको असिस्ट, मतलब उसका प्रॉपर असेसमेंट करके, उसका आकलन करके, मूल्यांकन करके जो है वो इस गैप का मूल्यांकन करके डिसाइड करेगी फाइनेंस कमीशन। और कौन से कौन से राज्यों को ये ग्रांट ऑफर किया जा रहा है, तो 5 सालों के पीरियड में आंध्र प्रदेश, आसाम, हरियाणा, हिमाचल प्रदेश, कर्नाटका, केरला, मणिपुर, मेघालय, मिजोरम, नागालैंड, पंजाब, राजस्थान, सिक्किम, तमिलनाडु, त्रिपुरा, उत्तराखंड और वेस्ट बंगाल। तो इनको रिकमेंड किया गया है कि इनको, अ, केंद्र सरकार जो है ये ग्रांट ऑफर करेगी और मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस ने एक्सेप्ट भी कर लिया है इस रिकमेंडेशन को कि इन राज्यों को ग्रांट ऑफर किया जाएगा। अब देखो, आपसे यहां से क्वेश्चन उठाकर पूछे जा सकते हैं कि आर्टिकल 275 किससे रिलेटेड है। तो इस आर्टिकल में यह बात बताई गई है कि पार्लियामेंट को कानून के थ्रू, राइट, कुछ ग्रांट इन एड जो है वो प्रोवाइड कराना चाहिए, यानी कि कुछ सहायता जो है वो प्रोवाइड करानी चाहिए राज्यों को, और कौन सी राज्य होंगी वो पार्लियामेंट डिसाइड करेगी और कितना उनको, अ, जो है वो फाइनेंशियल असिस्टेंस प्रोवाइड कराना है या जो भी असिस्टेंस प्रोवाइड कराना है, जो सहायता प्रोवाइड करानी है वो भी पार्लियामेंट डिसाइड करेगी। ग्रांट जो होंगे वो पे किए जाएंगे कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया के थ्रू, राइट, हर साल, और अलग-अलग अमाउंट जो है वो अलग-अलग स्टेट्स के लिए फिक्स किए जाएंगे, वो डिपेंड करेगा किस स्टेट को कितनी आवश्यकता है। और ये ग्रांट्स जो है कैपिटल के तौर पर और रिकरिंग सम के तौर पर भी प्रोवाइड किए जा सकते हैं जब भी, भी आवश्यकता पड़ती है तो, यानी कि एक बार में लमसम अमाउंट भी दिया जा सकता है और इंस्टॉलमेंट में भी जो है वो प्रोवाइड किया जा सकता है। वो डिपेंड करेगा कि स्टेट को किस तरीके की रिक्वायरमेंट है, क्योंकि एकदम अभी देखो अभी आपदा का समय है तो ऑब्वियस ही बात है कि कुछ कुछ स्टेट्स जो है वो काफी ज्यादा सफर कर रहे हैं, जिनका रेवेन्यू उतना जनरेट नहीं हो पा रहा है बट एक्सपेंडिचर बहुत ज्यादा है उनके पास, एक्सपेंडिचर की कमी भी है, तो इस प्रकार से सहायता की जा सकती है राज्यों के द्वारा, अ, मतलब केंद्र के द्वारा राज्यों को।
एम ये है कि स्टेट जो है वो अपनी जितनी भी डेवलपमेंटल स्कीम्स उनकी जितनी भी है उसके खर्चे जो है वो निकाल सकें, राइट, जिसको गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने केंद्र के द्वारा अप्रूव किया हुआ है स्कीम्स को, राइट, और प्रमोट कर सकें शेड्यूल्ड ट्राइब्स के वेलफेयर को, राइट, यानी कि शेड्यूल्ड ट्राइब्स भी अच्छे से अपना जीवन यापन कर सकें, इसलिए ये पैसा दिया जाता है। अगर कभी भी राज्य जो है उसके पास पैसे की कमी हो गई, खर्चे वो अपने निकाल नहीं पा रही, तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की रिस्पॉन्सिबिलिटी ओवरऑल कि हर एक सिटीजन जो है उसका लाइवलीहुड सस्टेन रहे, बेसिक नीड सबकी फुलफिल हो, राइट। तो ये चेक करती है कि कौन सी कौन सी स्कीम है, उस स्कीम में वो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया डिसाइड करेगी कि किस स्कीम के लिए पैसा देना है, राइट, किस वेलफेयर एक्टिविटी के लिए पैसा देना है स्टेट के अंदर, राइट। और शेड्यूल एरिया के एडमिनिस्ट्रेशन भी ठीक ठाक तरीके से चले, यानी कि सही तरीके से वहां पर वहां पे प्रशासन रहे, राइट, तो उस पर भी फोकस करते हुए ये काम किया जाता है। इस प्रकार के ग्रांट जो है वो ऑफर किए जाते हैं। Grant basically inter state disparities जो होती हैं फाइनेंशियल रिसोर्सेज की, उसको करेक्ट करने के लिए किया जाता है। जैसे कि किसी स्टेट के अंदर ज्यादा रेवेन्यू जनरेट हो रहा है, किसी में नहीं जनरेट हो पा रहा है, कोई स्टेट जो है वो जिस स्टेट में ज्यादा रेवेन्यू जनरेट होगा वो तो मतलब उसको जरूरत नहीं पड़ेगी पैसों की खर्चे करने के लिए, बट जिस स्टेट में कम रेवेन्यू जनरेट हो रहा है और वहां की सिटीजन्स को बेनिफिट्स नहीं मिल पा रहे हैं, जो गरीब लोग हैं उनको बेनिफिट्स नहीं मिल पा रहे हैं, राइट, तो वेरियस स्कीम के बेनिफिशियरीज को लाभ नहीं लाभ नहीं मिल पा रहा है, तो इस प्रकार से जो डिस्पैरिटीज होती है inter state disparity financial resources में, उसको करेक्ट करने के लिए ग्रांट प्रोवाइड किए जाते हैं, राइट, मेंटेनेंस करने के लिए, राइट, और वेलफेयर स्कीम को एक्सपेंड करने के लिए स्टेट के अंदर, तो गवर्नमेंट इस प्रकार की चीज करती है, तो ये राइट नेशनल लेवल पर कि पूरा नेशनल लेवल पर यूनिफॉर्मिटी हम लोग को देखने को मिल सके, यानी कि कोई भी स्टेट जो है वहां पर किसी प्रकार की अगर फाइनेंस को लेकर समस्या होती है तो चेक किया जाता है कि क्यों समस्या हो रही है, उनको इवन रिकमेंड भी किया जाता है कि ऐसे आप अपने रेवेन्यू को जो है वो इंक्रीज कर सकते हो, क्योंकि अल्टीमेटली अगर केंद्र ग्रांट के ऊपर ही डिपेंडेंट रहेगी और उनको अगर रिकमेंड नहीं करेगी कि रेवेन्यू जनरेट करने के ऊपर, तो ऑब्वियसली बात है फिर तो ऐसी चीज चलती रहेंगी, फिर तो कहीं ना कहीं जो केंद्र का जो पैसा है एक्सपेंडिचर वो पानी की तरह बहता रहेगा स्टेट्स के ऊपर। तो ऐसा नहीं है। ये क्या करते हैं, ये मीटिंग के दौरान जिस स्टेट के अंदर, मैंने आपको बताया ना आकलन होता है कि किस स्टेट के अंदर कितना रेवेन्यू है और कितना एक्सपेंडिचर है, कितनी इनकम आ रही है, कितना खर्चा हो रहा है, इसके बीच में क्या गैप है, उसका जब आकलन किया जाता है, उसका असेसमेंट जब होता है, मूल्यांकन उसका जब होता है, तब ये चीज भी रिकमेंड की जाती है कि राज्य क्या करे या फिर राज्य क्या कमी कर रही है जिसके कारण से वो रेवेन्यू जनरेट नहीं कर पा रही, तो उसको फिर डेवलप करने के ऊपर भी काम किया जाता है। ऐसा नहीं है कि उसको सिर्फ पैसे ही देना, उसको डेवलपमेंटल रिकमेंडेशन भी देना होता है, राइट। तो ये वाली चीज है। अब थोड़ी सी बात रेवेन्यू अकाउंट और कैपिटल अकाउंट की भी करते हैं। तो रेवेन्यू अकाउंट के अंदर वो रेवेन्यू रेसिट होती है, यानी कि जितने भी इनकम आ रही है, राइट, करंट रेसिट जो गवर्नमेंट की हम लोग को देखने को मिलती है, ये रेसिप्ट के अंदर टैक्स से होने वाली जो इनकम होती है, रेवेन्यू होती है, वो इंक्लूडेड होती है, और दूसरी सरकार की जो भी रेवेन्यूज होती है वो पूरी पूरी यहाँ पर आती है। तो रेवेन्यू अकाउंट के अंदर आसान भाषा में पैसा जो आ रहा है सरकार के पास। अब कैपिटल अकाउंट क्या होते हैं, ये ऐसे अकाउंट होते हैं जिसके अंदर कैपिटल रिसीट होती है और पेमेंट्स हम लोग को देखने को मिलते हैं। इसके अंदर एसेट्स होते हैं, साथ ही साथ लाइबिलिटीज भी होती हैं सरकार की, राइट। और कैपिटल रिसीट के अंदर हम लोग को इवन लोन्स वगैरह भी या कैपिटल वगैरह भी देखने को मिलता है, जो कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया अलग अलग तरीके से जो है वो इसे रेज करती है, अपने कैपिटल को रेज करने के लिए। जैसे होता है ना कि सरकार को इंफ्रास्ट्रक्चर में इन्वेस्ट करना है, यानी कि सरकार को क्या चाहिए, कैपिटल चाहिए, लमसम अमाउंट चाहिए, राइट, सरकार को। तो सरकार क्या करती है, बॉन्ड के थ्रू, लोन के थ्रू जो है वो अपने पास पैसा जमा कर लेती है। तो अब लोन आ गया सरकार के पास तो सरकार की लाइबिलिटी भी हुई ना, अब लोन आया है तो उस पर इंटरेस्ट तो चुकाना होगा, तो वो लाइबिलिटी भी है। तो ये कैपिटल अकाउंट में ये सब चीजें रखी जाती है, एसेट रखा जाता है, राइट, लाइबिलिटीज हम लोग को देखने को मिलती है वो रखी जाती हैं, राइट। तो ये सब चीजें होती हैं इसके अंदर। अब centre state financial relation, very very important topic polity के लिए, ये पेपर टू पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। तो कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजन हम लोग को सेंटर स्टेट फाइनेंशियल रिलेशन का क्या देखने को मिलता है, तो इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन ने एलैबोरेट किए हैं प्रोविजन को, यानी कि प्रोविजन के बारे में प्रॉपर तरीके से बताया हुआ है कि टैक्सेस का डिस्ट्रीब्यूशन और नॉन टैक्स रेवेन्यू किस प्रकार से डिस्ट्रीब्यूट होगा, बोरो करने की, उधार लेने की पावर कैसी होगी, राइट। तो ये पूरी चीज यानी कि ग्रांट इन एड जो है वो किस प्रकार से यूनियन गवर्नमेंट स्टेट गवर्नमेंट को प्रोवाइड कराएगी, तो ये पूरी चीज बाकायदा लिखी हुई है, एलैबोरेट की हुई है हमारे इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में। कहां से कहां तक, आर्टिकल 268 से 293 तक पार्ट 12 में, जो कि इस प्रोविजन के साथ डील करता है financial relation between centre and states की, केंद्र और राज्यों के बीच में फाइनेंशियल रिलेशन कैसा होगा इसके बारे में यहां पर मेंशन्ड है। टैक्सिंग की पावर की बात करें तो कॉन्स्टिट्यूशन ने डिवाइड की हुई है टैक्सिंग पावर केंद्र और राज्यों के बीच में किस प्रकार से डिवाइड की हुई है। तो पार्लियामेंट के पास हम लोग को एक्सक्लूसिव पावर देखने को मिलती है कि यूनियन लिस्ट के जितने भी सब्जेक्ट हैं उस पर टैक्सेस जो है वो लागू कर सकती है पार्लियामेंट, राइट, उस पर टैक्सेस लगा सकती है यूनियन लिस्ट के सब्जेक्ट पर। आपको पता होगा union list, state list, concurrent list हम लोग को देखने को मिलती है ना, तीन लिस्ट हम लोग को देखने को मिलती है। और स्टेट लेजिस्लेचर जो है, राज्य सरकारें जो है और मतलब राज्य की जो संसद हम लोग को देखने को मिलती है, तो वो उसके पास पावर होती है कि वो टैक्सेस इंपोज कर सकती है, टैक्सेस लगा सकती है ऐसे सब्जेक्ट्स के ऊपर जो स्टेट लिस्ट के अंदर आते हैं। और दोनों ही टैक्सेस लगा सकते हैं ऐसे सब्जेक्ट्स के ऊपर जो कॉन्करेंट लिस्ट के अंदर आते हैं, राइट। सिंपल सी चीज हम लोग को देखने को मिलती है। और सिर्फ और सिर्फ रेसिडरी पावर जो होती है टैक्सेशन की वो पार्लियामेंट के पास होती है। अब ये रेसिडरी पावर क्या होती है कि union list, state list, concurrent list, इन तीनों में ही अगर कोई सब्जेक्ट ऐसा है, इन तीनों में ही नहीं है, इस तीनों के बाहर कोई सब्जेक्ट होता है तो वो रेसिडरी पावर हम लोग को देखने को मिलती है। और जो जिसकी पावर, जिस पर टैक्स लगाने की पावर सिर्फ और सिर्फ केंद्र के पास है, पार्लियामेंट के पास है, ठीक है। टैक्स रेवेन्यू का किस प्रकार से डिस्ट्रीब्यूशन होता है, यानी कि पैसा आया सरकार के पास कैसे डिस्ट्रीब्यूट होता है, तो जो भी ड्यूटीज वगैरह जो होती हैं जो यूनियन लगाती है, मतलब कि जो भी टैक्स वगैरह जो होती है आसान भाषा में जो यूनियन लगाती है, बट जो स्टेट कलेक्ट करती है, जिसके बारे में आर्टिकल 268 में लिखा हुआ है, इसमें क्या क्या होता है, तो यूनियन लगा रही है टैक्स, स्टेट जो है वो यूनियन के बिहाफ में कलेक्ट कर रही है, तो इसमें स्टैम्प ड्यूटीज होती है, right, bill bill of exchange की, चेक्स की, और भी काफी सारी चीजें इसके अंदर आ जाती हैं। टैक्स जो कि कलेक्ट किया जाता है यूनियन के द्वारा बट लगाया जाता है स्टेट के द्वारा, राइट, तो वो आर्टिकल 269 में मेंशन हम लोग को देखने को मिलता है। इसके अंदर ऐसे टैक्सेस होते हैं जो सेल और परचेज ऑफ गुड्स के होते हैं, सामान के मतलब खरीदारी और बिक्री के हम लोग को देखने को मिलते हैं न्यूज़पेपर को छोड़कर।
और इंटर स्टेट ट्रेड या कॉमर्स हम लोग को देखने को मिलता है, या टैक्सेस हम लोग को गुड्स के कंसाइनमेंट पर देखने को मिलते हैं जब भी इंटर स्टेट ट्रेड होता है या कॉमर्स होता है, यानी कि दो स्टेट के बीच में आपस में जो ट्रेड हो रहा है, तो उस पर भी क्या होता है कि टैक्सेस जो है वो कलेक्ट किए जाते हैं केंद्र सरकार के द्वारा, बट वो टैक्सेस लगाए जाते हैं स्टेट के द्वारा, यानी कि वो टैक्सेस का रेवेन्यू जो है वो स्टेट को जाता है। तो ये वाली चीज यहां पर बताई जा रही है। लगाना और कलेक्शन करना गुड्स और सर्विसेज टैक्स का, जीएसटी का, जीएसटी को लगाया और उसको कलेक्ट किया। इंटर स्टेट ट्रेड या कॉमर्स जब भी, भी होता है, राइट, तो इसके बारे में आर्टिकल 269 ए के अंदर लिखा हुआ है कि गुड्स एंड सर्विसेज टैक्स जो होते हैं, राइट, जो इंटर स्टेट ट्रेड और कॉमर्स के हम लोग को देखने को मिलते हैं, यानी कि आपस में दो स्टेट के बीच में जो है वो सामान जो, जो है वो एक्सचेंज हो रहा है, यानी कि ट्रेड हो रहा है सामान का, राइट, यानी कि खरीदारी बिक्री हम लोग को देखने को मिल रही है, तो इस पर जो जीएसटी लगता है वो लगाया जाता है केंद्र के द्वारा और कलेक्ट भी करती है केंद्र। तो ये वाला पॉइंट आपको ध्यान में रखना है। बट ये टैक्स जो होता है वो सेंटर और स्टेट के बीच में डिवाइड होता है कुछ इस प्रकार से, जो कि पार्लियामेंट बताती है, राइट, जीएसटी काउंसिल के रिकमेंडेशन पर। देखो टैक्स दो स्टेट के बीच में अगर गुड्स और सर्विसेज का ट्रेड हो रहा है तो वो टैक्स उस पर कितना होगा ये बताएगी पार्लियामेंट, टैक्स कलेक्ट भी करती है पार्लियामेंट। बट टैक्स डिस्ट्रीब्यूट कैसे होंगे स्टेट के बीच में, तो जीएसटी काउंसिल के रिकमेंडेशन के आधार पर पार्लियामेंट बताती है कि किस तरीके से जो है वो डिस्ट्रीब्यूट होंगे, मतलब किस स्टेट को कितना शेयर मिलेगा, राइट। तो ये वाली चीज हम लोग को इस प्रकार की देखने को मिलती है। और टैक्स जो लागू किए जाते हैं और कलेक्ट किए जाते हैं यूनियन के द्वारा, बट डिस्ट्रीब्यूट होते हैं यूनियन और स्टेट के बीच में, इसके अंदर लिखे हैं आर्टिकल 270 में इसके बारे में मेंशन है कि किसने टैक्स लगाया और कलेक्ट किया यूनियन ने, केंद्र सरकार ने, बट यूनियन और स्टेट्स के बीच में टैक्स डिस्ट्रीब्यूट हो गया है, राइट, यानी कि दोनों के पास जो है वो टैक्स गया है। तो ये वाली जो कैटेगरी है इसमें सभी टैक्स आते हैं, सभी ड्यूटीज वगैरह आती हैं जो यूनियन लिस्ट के अंदर होती है, सिर्फ कुछ को छोड़कर जो कि ड्यूटीज और टैक्सेस जिसके बारे में आर्टिकल 268, 269 और 269 ए के अंदर मेंशन है, उनको छोड़कर जो भी सरचार्ज वगैरह हम लोग को टैक्सेस के ऊपर देखने को मिलते हैं और ड्यूटीज वगैरह हम लोग को देखने को मिलती है टैक्सेस और ड्यूटीज पर सरचार्ज, जिसके बारे में 271 में लिखा हुआ है, राइट। तो ये पूरा का पूरा पैसा जो होता है इससे कलेक्ट हुआ पैसा पूरा का पूरा केंद्र के हाथ में आता है, वो डिस्ट्रीब्यूट नहीं होता, डिवाइड नहीं होता यूनियन और स्टेट्स के बीच में। कोई भी सेस, कोई भी सेस जो कि स्पेसिफिक पर्पस के लिए यूज में लाया होता है तो वो, वो भी जो है वो डिस्ट्रीब्यूट नहीं होता, क्योंकि वो स्पेसिफिक पर्पस के लिए होता है। क्यों यूज में होगा? क्योंकि सेस किसके ऊपर लगाया, जैसे आपने सुना होगा एजुकेशन सेस, एग्रीकल्चर सेस, सुना है ना, तो उसमें जो पैसा जो कलेक्ट होता है वो सिर्फ उस स्पेसिफिक एक्टिविटी के लिए लगाया जाता है, इसलिए वो बढ़ता नहीं आपस में स्टेट और सेंटर के बीच में। ग्रांट इन एड क्या होता है? तो देखो टैक्सेस की शेयरिंग के अलावा सेंटर और स्टेट के बीच में हमें देखने को मिलता है कि ये शेयर होते हैं ग्रांट इन एड। तो कॉन्स्टिट्यूशन में बाकायदा ग्रांट इन एड के बारे में मेंशन है कि यूनियन गवर्नमेंट जो है वो स्टेट गवर्नमेंट को जो है वो फाइनेंशियल असिस्टेंस ऑफर करती है, राइट, सेंट्रल रिसोर्सेज से, यानी कि केंद्र के पास जो पैसा है, राइट, तो उससे वो जो संसाधन है केंद्र के पास उससे जो है वो करती है, शेयर करती है, राइट।
आ, मतलब स्टेट्स को ग्रांट इन एड के तौर पर फाइनेंशियल असिस्टेंस ऑफर करती है। तो दो प्रकार के ग्रांट होते हैं, एक स्टैट्यूटरी ग्रांट हम लोग को देखने को मिलता है और दूसरा जो होता है वो डिस्क्रिशनरी ग्रांट हम लोग को देखने को मिलता है। स्टैट्यूटरी ग्रांट की बात करें तो आर्टिकल 275 में इसके अंदर मेंशन है। ये ग्रांट ऐसे होते हैं जो कि पार्लियामेंट के द्वारा दिए जाते हैं कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया से ऐसी स्टेट को जिस स्टेट को असिस्टेंस की आवश्यकता है। अभी हमने बात करी थी इसके बारे में, राइट, जिस स्टेट की मदद करनी है तो उसके लिए ये स्टैट्यूटरी ग्रांट होते हैं कि उसको आवश्यकता है स्टेट को मदद की, तो कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया से पैसे निकालकर राज्यों को जो है वो प्रोवाइड कर, कर दिया जाता है। अलग अलग स्टेट को अलग अलग पैसा जो है वो अलॉट किया जाता है, जैसा मैंने अभी आपको बताया था। स्पेसिफिक ग्रांट एक होता है, ये बेसिकली किसी शेड्यूल्ड ट्राइब के वेलफेयर को प्रमोट करने के लिए, यानी कि उनका उद्धार हो शेड्यूल्ड ट्राइब का किसी स्टेट के अंदर, या शेड्यूल्ड एरियाज वगैरह जो होते हैं वहां पर प्रॉपर एडमिनिस्ट्रेशन चल पाए, तो उसके लिए जो पैसे ऑफर किए जाते हैं वो स्पेसिफिक ग्रांट के तौर पर हमें देखने को मिलते हैं। अब डिस्क्रिशनरी ग्रांट की बात करें तो आर्टिकल 282 में इसके बारे में मेंशन है। इसमें केंद्र सरकार, राज्य सरकार दोनों के पास पावर होती है कि वो किसी भी प्रकार के पब्लिक पर्पस के लिए ग्रांट ऑफर कर सकते हैं। इवन उनके दायरे में भी अगर नहीं है, उनके लेजिस्लेटिव दायरे में, लेजिस्लेटिव कंपिटेंसी में भी अगर वो चीज नहीं आती है, वो सब्जेक्ट नहीं आता है, उसके बावजूद भी उस पब्लिक पर्पस के लिए वो ग्रांट ऑफर कर सकते हैं। और ये जो प्रोविजन है इसके तहत केंद्र जो है वो स्टेट्स को, राज्यों को जो है वो ग्रांट ऑफर कर सकती है। इन ग्रांट्स को हम लोग डिस्क्रिशनरी ग्रांट बोलते हैं। केंद्र बिना किसी ऑब्लिगेशन के, यानी कि केंद्र अपनी मर्जी से, अपनी इच्छा से, बिना किसी से डिस्कस किए, बिना किसी से पूछे, अपने डिस्क्रिशन के अकॉर्डिंग जो है वो ग्रांट ऑफर कर सकती है स्टेट को, राज्यों को, राइट। तो ये वाली चीज यहां पर बताई जा रही है। और ये जो ग्रांट होते हैं वो टू फोल्ड पर्पस के लिए हम लोग को देखने को मिलते हैं। उनका दो पर्पस होता है। पहला, स्टेट को फाइनेंशियली फुलफिल करना, उसके टारगेट्स को अचीव करने के लिए, राइट, यानी कि अपने टारगेट्स को वो अचीव कर सके स्टेट, जो भी उसने टारगेट जो है वो अपने तैयार कर रखे हैं। और केंद्र जो है वो इस प्रकार के फंड ऑफर करके, इस प्रकार की ग्रांट सहायता करके स्टेट के साथ जो है वो अपने संबंध बना सकती है, या फिर अपने नेशनल प्लान्स वगैरह को अचीव करने के लिए स्टेट को इन्फ्लुएंस कर सकती है कि देखो हम तुम्हें जो है वो ये पैसा दे रहे हैं, तुम हमारे इस पर्टिकुलर एक्टिविटी के लिए, इस पर्पस के लिए ये पैसा जो है वो लगाओ, राइट। और वो जो एक्टिविटी होगी ऑब्वियस सी बात है उससे नेशनल प्लान जो है वो अचीव होगा या नेशनल टारगेट जो है वो अचीव होगा। तो ये इस प्रकार की चीजें हम लोग को देखने को मिलती है। तो ये था पूरा ओवरऑल टॉपिक जिसकी आपको एक जानकारी होनी चाहिए। अब गाइस आपको याद आ रहा होगा कल के लेक्चर में हम लोगों ने आर आर ए 2.0 के बारे में डिस्कस किया था, राइट, रेगुलेटरी रिव्यू अथॉरिटी 2.0 के बारे में। तो जिसमें हमने बात करी थी, न्यूज में आया था कि एक एडवाइजरी ग्रुप जो है वो आरबीआई ने बनाया है, सेटअप किया है, जो ग्रुप हेल्प करेगा, असिस्ट करेगा आर आर ए 2.0 को।
तो मैं आप लोग को फिर से रिपीट ये टॉपिक इसलिए कर रहा हूँ नेक्स्ट डे ही, क्योंकि आप लोग को एक कमेटी के बारे में पता होना चाहिए जो, या फिर एडवाइजरी ग्रुप को किसके द्वारा हेड किया गया है उसके बारे में आपको पता होना चाहिए। तो ये एसबीआई के मैनेजिंग डायरेक्टर हैं S Janaki Raman. Regulatory review authority को हेल्प करेगी डिफरेंट एरियाज को आइडेंटिफाई करने में कि कैसे जो बर्डन है जो कंपनीज के ऊपर आता है, कंप्लायंस का बर्डन, जैसे रिटर्न करने का कंप्लायंस जो होते हैं ना, डॉक्यूमेंटेशन वगैरह जो होते हैं कंपनीज को वेरियस डॉक्यूमेंट, अननेसेसरी डॉक्यूमेंट्स कई बार ऐसे होते हैं जो बेजबरमेंट कंपनीज को जो है वो फाइल करने होते हैं मिनिस्ट्री ऑफ कॉर्पोरेट अफेयर्स के पास, आरबीआई के पास। जैसे बैंक्स हैं, बैंक्स को भी समय समय पर इंफॉर्मेशन आरबीआई को जो है वो कंटिन्यूअस जो है वो प्रोवाइड करानी होती है। तो ऐसे जो कंप्लायंस बर्डन जो है उसको रिड्यूस किया जा सके और एडमिनिस्ट्रेशन को बेटर किया जा सके, तो उसके लिए आरआरए हम लोग को देखने को मिलती है कि जितनी भी रेगुलेटरी, रेगुलेटरी रिव्यू अथॉरिटी नाम से समझ में आ जाना चाहिए कि जितने भी रेगुलेशंस वगैरह जो होते हैं, ऑर्डर्स वगैरह जो होते हैं, डायरेक्शंस वगैरह जो होते हैं जो आरबीआई बैंक्स को देती है या बैंक्स और अपने इंस्टीट्यूशंस को प्रोवाइड कराती है, राइट, जो गाइडलाइंस आरबीआई जारी करती है कई बार, तो उसको भी रिव्यू करने के लिए ये अथॉरिटी हमें देखने को मिलती है कि कहीं उस पर कोई प्रॉब्लम तो नहीं है, कहीं अननेसेसरली चीज़ों की डिमांड तो नहीं की जा रही, तो उसको रिड्यूस करें, जिससे कि ये सब बैंक्स वगैरह हैं, फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन जो है वो मेन अपने काम पर, कोर काम पर फोकस करें, रेदर देन इस कंप्लायंस को फाइल करने के पीछे अपना जो है वो करें, टाइम वेस्ट करें। तो इसलिए ये हम लोग को आर आर ए देखने को मिलती है। कल के लेक्चर में मैंने डिटेल में पढ़ाया हुआ है, जिन स्टूडेंट्स ने कल का लेक्चर अटेंड नहीं किया आप कल का लेक्चर अटेंड करिए। लास्ट वाली टॉपिक था मेरे ख्याल से ये वाला जिसको अपन ने कवर किया था, राइट। तो ये वाली चीज थी, इसके बारे में मुझे आपको बताना था सिर्फ मेनली कि वो एडवाइजरी ग्रुप जो है उनको किसके द्वारा हेड किया गया है, ये चीज आपको पता होनी चाहिए। तो बाकी ये सब चीजें भी मैंने कल बता दी थी कि पहला आर आर ए जो है वो 1999 में आरबीआई के द्वारा सेटअप किया गया था। इसी के साथ अपना लेक्चर जो है वो फिनिश होता है, और लाइक का बटन जरूर हिट कीजिएगा, नया है चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, शेयर जरूर कीजिएगा लेक्चर को। UPSC Test Series आपके लिए अवेलेबल है, सीसेट का कोर्स अगर आपको चाहिए आपके लिए अवेलेबल है, हिस्ट्री का कोर्स भी अवेलेबल है, और सोशियोलॉजी का ऑप्शनल भी अवेलेबल है, ऑप्शनल कोर्स, और एनवायरमेंट का, एनवायरमेंट स्टडीज के लिए मैंने कोर्स आपका शुरू किया है, उसकी लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। इस कोर्स में मैं पढ़ा रहा हूं आप लोग को एनवायरमेंट स्टडीज, क्योंकि एनवायरमेंट आपके प्रीलिम्स के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है। आपका जो प्रीलिम्स है वो और फॉरेस्ट सर्विसेज का प्रीलिम्स, यानी कि सिविल सर्विसेज और फॉरेस्ट सर्विसेज का प्रीलिम्स एक ही होता है, राइट। तो इसलिए फॉरेस्ट सर्विसेज को के कैंडिडेट्स जो है, एस्पिरेंट्स जो है, उनको टेस्ट करने के लिए बहुत सारे क्वेश्चंस एनवायरमेंट से डायरेक्ट पूछे जाते हैं। तो एनवायरमेंट का वेटेज बहुत अच्छा खासा होता है, और इसलिए मैं आपकी तैयारी करा रहा हूं जिससे कि आपका प्रीलिम्स जो है वो इंश्योर हो जाए। जैसे current affairs पढ़ो, एनवायरमेंट की क्लास लो, और फिर आने वाले समय में तो पूरी फुल फ्लेज क्लास में दोबारा से जो है वो शुरू करने वाला हूँ, तो उसको भी अटेंड कर सकते हो आप लोग। और बाकी काफी इंपॉर्टेंट चीज, current affairs के पीडीएफ पेड पैकेज, इसको आप ज्वाइन कर सकते हैं मात्र और मात्र हंड्रेड रुपीज पर मंथ की फीस में। जो आप डेली लेक्चर देखते हैं उसकी आपको पीडीएफ मिलती है, हैंड आउट नोट्स मिलते हैं, वीकली कंपाइलेशन रिवीजन के लिए आपको दिया जाता है। आपको कहीं भी जो है वो नोट्स वगैरह बनाने की जरूरत नहीं है, मैगजीन भी आपको दी जाती है, प्रिंट आउट कराओ, हाईलाइट, हाईलाइटर से हाईलाइट करो, राइट, रिवीजन करते रहो कंटिन्यूअसली। और नोट्स बनाने में क्या होता है, देखो आप मुझे जैसे स्टूडेंट जो कंप्लेन करते हैं कि सर हमारा तो पूरा दिन ही current affairs में चले जाता है, हम कैसे दूसरी पढ़ाई करें, तो आपको जो ये स्मार्ट स्टडीज के लिए फैसिलिटी दी जा रही है इसको क्यों नहीं अवेल करते हो, और फीस भी इतनी कम रखी है, राइट, इतनी आपको इतनी कम फीस तो कहीं और नहीं मिलेगी। और एक ऑफर भी है, ऑफर चाहो तो ऑफर ले सकते हो। और बाकी एमसीक्यू की पीडीएफ चाहिए, यानी कि current affairs के एमसीक्यू क्वेश्चंस को प्रैक्टिस करना है आपको, मंथली एमसीक्यू क्वेश्चन को प्रैक्टिस करना है तो भी कर सकते हो, वो फैसिलिटी भी अवेलेबल है। और नाइन सेवन वन थ्री अट्ठाईस अट्ठाईस अड़तीस ये मेरा नंबर है, इस नंबर पर व्हाट्सएप के थ्रू, टेलीग्राम के थ्रू या एसएमएस के थ्रू आप मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं। मेरा रिप्लाई आपके पास विद इन 24 आवर्स आ जाएगा। तो चलिए अब नेक्स्ट लेक्चर में मिलेंगे, तब तक के लिए bye bye, take care, have a great day ahead, tata. Hello guys, welcome to current affairs for UPSC, PSC, IAS. Guys, अगर आप यूपीएससी सिविल सर्विसेज की तैयारी कर रहे हैं या किसी भी स्टेट सिविल सर्विसेज एग्जामिनेशन की तैयारी कर रहे हैं तो बिल्कुल सही जगह पर आप आए हैं। यहां पर सभी सोर्सेस से न्यूज को कवर किया जाता है, जैसे कि the Hindu, Indian Express, Times of India, Live Mint जैसे जो न्यूज़पेपर्स होते हैं उनकी न्यूज को कवर किया जाता है। पीआईबी की रिपोर्ट्स को डिस्कस करते हैं, राज्यसभा टेलीविजन में जो भी इंपॉर्टेंट डिबेट्स डिस्कशन आती हैं उनको लेक्चर के दौरान कवर किया जाता है। Even EPW, down to earth योजना जैसी जो मैगजीन्स होती हैं उनके आर्टिकल्स को भी कवर करते हैं। तो आप डेली रेगुलर अगर क्लासेस को अटेंड करेंगे, रिलीजियसली क्लासेस को फॉलो करेंगे तो आपको 100% गारंटी सक्सेस मिलेगी और आपका 100% गारंटी सिलेक्शन होगा। और 100% गारंटी सिलेक्शन का बाकायदा प्रूफ दिया जाता है, नीचे डिस्क्रिप्शन पर आपको प्रूफ्स मिल जाएंगे। आप चेक कर सकते हैं कि previous year civil services examination में हमने जो टॉपिक्स कवर कराए थे उन्हीं से रिलेटेड क्वेश्चंस बने हैं। तो फटाफट चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो। इवन हम लोग काफी सारे हाई क्वालिटी जनरल स्टडीज के कोर्सेज भी ऑफर करते हैं, तो आने वाली स्लाइड्स में आपको कोर्सेज की डिटेल्स भी मिल जाएगी और हमारे दूसरे चैनल्स की इंफॉर्मेशन भी आपको प्रोवाइड करा, करा दी जाएगी आने वाली स्लाइड्स में। और गाइज नीचे डिस्क्रिप्शन पर टेलीग्राम के चैनल की लिंक भी आपको मिल जाएगी, आप उस चैनल को भी ज्वाइन कर सकते हैं। प्लस डिस्कशन ग्रुप भी है जहां पर काफी सारे सिविल सर्विसेज के एस्पिरेंट्स मौजूद हैं जो कि डेली बेसिस पर, अ, अपने जो भी डाउट्स वगैरह जो होते हैं उनको डिस्कस करते हैं, तो आप उसको ज्वाइन कर सकते हैं। तो फुल फोकस के साथ स्टार्ट करते हैं current affairs की क्लास को। बट बिफोर दैट ये कुछ कोर्सेज की डिटेल्स और हमारे चैनल्स की डिटेल्स हैं।
आने वाले कल के आईएएस आईपीएस को मेरा नमस्कार। गाइज, आपको सभी को पता है कि सिविल सर्विसेज का एग्जाम पोस्टपोन हो चुका है। नई डेट अब आपके पास आ गई है 10 अक्टूबर। लक्ष्य अब 10 अक्टूबर पर होना चाहिए कि 10 अक्टूबर से पहले पहले सिविल सर्विसेज एग्जाम का पूरा सिलेबस आपको कंप्लीट कर देना है। ये सुनहरा मौका है, चांस मिल गया है आप लोगों को, ऊपर वाले ने आपको एक चांस दिया है, स्पेशली उन लोग को जिन लोग की किसी वजह से, चाहे हेल्थ को लेकर हो या किसी भी एक्स वाई जी कारणवश हो, कि जिनकी प्रिपरेशन जो है वो अभी अच्छी नहीं हुई थी, इस दौरान मौका मिल गया है आपको प्रिपरेशन अच्छी करने का, मौका मिल गया है सिलेक्शन पाने का, मौका मिल गया है कि आज की डेट में जिन भी लोगों के फैमिली मेंबर्स परेशान हैं, चाहे हेल्थ को लेकर हो, चाहे इनकम को लेकर हो, किसी भी चीज़ को लेकर परेशान हो, आप उनकी परेशानी खत्म कर सकते हो। मौका मिल गया है 2021 को क्रैक करने का। 4 महीने हैं, सफिशिएंट टाइम है, तगड़ी तैयारी करो। कल एक वीडियो डाला था मैंने, जिन स्टूडेंट्स ने देख लिया है उसमें मैंने पूरी बुक्स आपको बताई हुई है कि क्या-क्या किताबें पढ़नी है। लोग गलती करते हैं, स्ट्रैटेजी ढूंढते रहते हैं। अरे किताब पढ़ लो, सिलेक्शन किताब पढ़ने से ही होगा। जिन भी जो टॉपर्स हैं, क्या कोई टॉपर ऐसा मिला है जिसने कोई भी किताब नहीं पढ़ी और बोलते कि मेरा सिलेक्शन हो गया? पॉसिबल ही नहीं है। कुछ किताबें हैं सिलेक्टेड जिस पर, जिसको सिविल सर्विसेज रेफर करती है, UPSC जिसको देखकर क्वेश्चन बनाती है, सिर्फ उन किताबों को पढ़ो जिनके बारे में बताया मैंने वीडियो में। सिलेक्शन 100% होगा, ठीक है। और बाकी स्मार्ट स्ट्रेटेजी के लिए अपने कोर्सेज हैं, उसको आप ले सकते हो। जल्दी से जल्दी तैयारी अपनी फिनिश करने पर, जल्दी से जल्दी कॉन्सेप्ट समझने पर, अंडरस्टैंडिंग डेवलप करने पर, वो आपकी मर्जी है बाकी। तो चलो नाम के आगे आईएएस आईपीएस लगाने की तैयारी शुरू करते हैं। गाइस, चाइना की पॉपुलेशन को लेकर ये टॉपिक है। बताया जा रहा है कि पिछले कुछ दशकों में सबसे कम पॉपुलेशन ग्रोथ रेट पिछले साल रिकॉर्ड किया गया है चाइना के अंदर। आसान भाषा में मैं आपको बताऊं तो चाइना के अंदर पॉपुलेशन ग्रोथ रेट जो है वो डिक्लाइन हुआ है। चाइना के अंदर कम बच्चे जो है वो जन्म ले रहे हैं as compare to previous year. जितने पिछले सालों में जो बच्चे जितने जन्म लेते थे, वो जन्म लेने का जो आंकड़ा है, न्यू बॉर्न बेबीज का जो आंकड़ा है वो घटता जा रहा है। अभी आपको बता दें कि रिसेंटली 7वीं जनगणना हम लोग को देखने को मिली है। 7वां सेंसस अभी कंडक्ट हुआ है चाइना के अंदर। हर 10 सालों में ये एक बार होता है, once in a decade population census. ये जनगणना जो है 10 वर्षों में एक बार की जाती है। कुछ चीजें जो, कुछ आंकड़े जो सामने आए हैं वो ये आए हैं कि पिछले साल लास्ट ईयर 12 मिलियन बच्चों ने जन्म लिया है चाइना के अंदर, और ये जो नंबर है ये सबसे कम नंबर है सिंस 1961।
1961 के बाद ये सबसे कम संख्या बताई जा रही है 12 मिलियन बच्चों की, मतलब कि हर साल ज्यादा, इससे ज्यादा, इस आंकड़े से ज्यादा बच्चे जो है वो चाइना में जन्म लेते आ रहे थे, बट पिछले साल बहुत ही कम बच्चों ने जो है वो जन्म लिया चाइना के अंदर, राइट। और आपको बता दें 1961 एक ऐसा साल था जिस समय लगातार 4 सालों का अकाल पड़ गया था चाइना के अंदर। उस अकाल की वजह थी माओ जेडोंग की ग्रेट लीप फॉरवर्ड पॉलिसी 1958 की, जिसने हालत खराब कर दी थी, कृषि क्षेत्र की तबाही मचा दी थी और उसके कारण लाखों लोगों की जान चली गई थी। बट अपना मेन जो मुद्दा है इस टॉपिक का वो पॉपुलेशन को लेकर है, तो उस पर बात करते हैं। तो एक चीज तो आपको क्लियर हो जानी चाहिए कि चाइना के अंदर पॉपुलेशन ग्रोथ रेट जो है उसमें गिरावट, वृद्धि दर में हम लोग को गिरावट देखने को मिल रही है। चाइना की पॉपुलेशन 2020 में 1.41 बिलियन है, ये चीज आपको ध्यान में रखनी है। 2010 के मुकाबले 72 मिलियन इंक्रीज हुई है चाइना की पॉपुलेशन। तो चाइना की पॉपुलेशन में बढ़ोतरी हुई है बट ग्रोथ रेट में गिरावट हो रही है। तो पॉपुलेशन और ग्रोथ, ग्रोथ रेट में कंफ्यूज तो नहीं हो रहे हो कोई? कंफ्यूज हो रहे हो तो आसान भाषा में इसको भी क्लियर कर देता हूं। पॉपुलेशन अगर बढ़ रही है, राइट, क्योंकि देखो पॉपुलेशन एक होता है जैसे कि पॉपुलेशन का बढ़ना, ठीक है, कंटिन्यूअसली बढ़ना, और एक होता है किस रेट में बढ़ रही है। जैसे कि पहले मान के चलो कि हर साल चाइना के अंदर 10% पॉपुलेशन की बढ़ोतरी होती आ रही थी, ठीक है, एग्जाम्पल के तौर पर। आज की रेट में वो बढ़ोतरी जो है 8% हुई, सात, सात परसेंट हुई, छह परसेंट हुई, मतलब कि बढ़ोतरी जितने और बच्चे जन्म लेते हैं चाइना के अंदर वो धीरे-धीरे करके कम हो रहे थे। तो जो रेट था चाइना की ग्रोथ रेट जो था, जिस तेजी से वो ग्रो कर रही थी, वो रेट में गिरावट जो है वो रिकॉर्ड की गई है, ठीक है। तो ये चीज आप थोड़ी सी क्लियर रखना, राइट। पॉपुलेशन तो बढ़ी है बट जिस तेजी से बढ़ती थी उसमें जो है वो रुकावट आई है, वो धीमी हो गई है, राइट। 5.38% की ग्रोथ जो है वो रिकॉर्ड की गई इन 10 सालों में। एवरेज एनुअल ग्रोथ जो थी वो 0.53% की बताई गई। सेंसस ने बताया कि चाइना की पॉपुलेशन ग्रोथ रेट जो है वो स्लो चल रही है, राइट। और चाइना की पॉपुलेशन पीक जो है, यानी कि मैक्सिमम पॉपुलेशन, यानी कि एक ऐसा टाइम आता है जिस समय एक कंट्री की पॉपुलेशन बिल्कुल पीक पे जाती है, उसके बाद फिर पॉपुलेशन में गिरावट रिकॉर्ड होने लगती है। तो ये बताया जा रहा है कि 2025 तक ही चाइना की पॉपुलेशन पीक आ जाएगी और उसके बाद चाइना में हम लोग को पॉपुलेशन में गिरावट देखने को मिलेगी, फिर एक्चुअली में नंबर जो है वो कम होंगे। और एक और बात आपको बता दें, काफी सारे आर्टिकल्स में इस चीज के बारे में मेंशन है, ये वाली चीज इस आर्टिकल में मेंशन नहीं है, बट मैं आपको एक अलग से इंफॉर्मेशन देना चाहता हूं, क्योंकि मैं आपको हमेशा बोलता हूं जब भी आप आर्टिकल सुनते हैं मेरा, क्योंकि मैं जो हूं वो आप लोगों के लिए वेरियस आर्टिकल्स को पढ़ता हूं, अलग-अलग जगह से न्यूज वगैरह जो है वो कैप्चर करता हूं, इंफॉर्मेशन कैप्चर करता हूं, और काफी सालों का एक्सपीरियंस है, कई बार पुराने डेटा भी ध्यान में रहते हैं तो वो आपको बताता हूं जो कि आप मेंस में उपयोग कर सकें। तो पहले के कुछ आर्टिकल्स में हमने पढ़ा भी है, इवन अगर आप रेगुलर स्टूडेंट्स हैं, काफी लंबे समय से जुड़े हैं तो आप ये रिकॉल कर जाएंगे, हमने बात करी थी कि इंडिया की पॉपुलेशन चाइना की पॉपुलेशन को जो है वो ओवरटेक कर देगी, हम दुनिया की नंबर 1 पॉपुलेटेड कंट्री बन जाएंगे और ये कब तक बन सकते हैं? 2025 से 2030 तक। तो कुछ कुछ जगह पे 2025 आंकड़ा दिया है, कुछ कुछ जगह पर 2030 आंकड़ा दिया है। और आज की रेट में देखें चाइना की स्थिति तो इसको देखकर बिल्कुल क्लियर होता है। और इस आर्टिकल में भी चाइना की पॉपुलेशन पीक की बात कर दी है, जनसंख्या शिखर की बात कर दी है, क्योंकि पीक के बाद जो है वो डाउनफॉल हम लोग को देखने को मिलता है। तो जब 2025 तक चाइना में चाइना का पीक आ जाएगा तो उसके बाद जो है वो हम लोग उसको ओवरटेक कर जाएंगे आसानी से, राइट, चाइना को। तो आगे चल के हम लोग 2025-2030 तक मोस्ट पॉपुलेटेड कंट्री जो है वो बनने वाले हैं, राइट। तो चाइना के अंदर जो चिंता वाली बात है वो क्या है गाइस? तो देखो स्लोइंग ग्रोथ रेट जो है वो किस वजह से हुई पहले तो वो जानना है। तो चाइना की एक स्ट्रिक्ट फैमिली प्लानिंग रूल था, चाइना का काफी लंबे समय तक ये रूल चल रहा था वन चाइल्ड पॉलिसी का, वन चाइल्ड पॉलिसी, जिसके थ्रू चाइना ने स्ट्रिक्टली कहा था कि चाइना के अंदर जो कपल हैं वो सिर्फ एक ही बच्चा पैदा कर सकते हैं, वन चाइल्ड पॉलिसी, राइट। तो ये वाली जो इसकी जो नीति थी वन चाइल्ड पॉलिसी की, तो इसने जो है वो पूरी गड़बड़ी कर दी। और इसी नीति के कारण आज की डेट में जो बूढ़ी जो पॉपुलेशन है चाइना के अंदर, एजिंग सोसाइटी है, वो काफी तेजी से बढ़ रही है, क्योंकि न्यू बॉर्न बेबीज कम है, राइट, और बूढ़े लोग तो फिर ज्यादा रहेंगे ही रहेंगे। जब न्यू बॉर्न बेबी कम है, एक बैलेंस नहीं हो रहा ना यहां पर, मतलब पूरा ओवरऑल सोसाइटी में या पूरा ओवरऑल चाइना के अंदर एज का बैलेंस हम लोग को नहीं देखने को मिल रहा। वहां पर हम लोग को चाइना के अंदर एजिंग सोसाइटी ज्यादा देखने को मिल रही है, क्योंकि न्यू बॉर्न बेबीज जो है वो कम हो रहा है। अगर मान के चलो कि अगर बैलेंस एक क्रिएट करना था तो ऑब्वियस ही बात है कि अगर बैलेंस क्रिएट करने के लिए हम दो हमारे दो वाली पॉलिसी ठीक रहती है। उसमें क्या होता है कि जैसे ही लोगों की जो डेथ होती है तो नई पॉपुलेशन जो है वो ग्रो होने लगती है, राइट, तो उसमें बैलेंस चलती है पूरी चीज। बट चाइना के अंदर उल्टा पुल्टा हो गया। अब इससे चिंता वाली बात क्या है, तो इस चीज को समझो आप, आप कर रहे हो सिविल सर्विसेज की तैयारी, राइट, तो आपको ये चीज क्लियर पता होनी चाहिए कि जब सोसाइटी के अंदर बूढ़े लोग ज्यादा होंगे तब क्या करना पड़ेगा, सरकार को ज्यादा पैसे खर्च करने पड़ेंगे उनके वेलफेयर के लिए, उनकी देखभाल के लिए। बूढ़े लोग को हेल्थ से रिलेटेड परेशानियां भी होती हैं, तो सरकार को हेल्थ केयर में ज्यादा पैसा खर्च करना पड़ेगा। अब आप मुझे बताओ सरकार के पास पैसा आता कहां से है? टैक्सेस इंपोज करके सरकार जो है वो टैक्स के थ्रू पैसे कलेक्ट करती है। अब एक पर्टिकुलर सोसाइटी में बूढ़े लोग ज्यादा हैं, युवा जो है, युवा मतलब काम करने वाली पॉपुलेशन, वर्किंग पॉपुलेशन वो कम है, और सरकार को मैनेज करना है बूढ़ी पॉपुलेशन, तो ऑब्वियस सी बात है कि जो टैक्स का जो लोड है, बर्डन जो है, वो युवाओं के ऊपर पड़ेगा कि नहीं पड़ेगा? ज्यादा टैक्स इंपोज करेगी फिर सरकार, क्योंकि सरकार को तो मैनेज करना है चीजों को, उनकी जो जनता है, पॉपुलेशन जो है, उनको जो है वो हर प्रकार की सुविधा प्रोवाइड कराना है। तो उससे क्या होगा, युवा लोग फिर चिढ़ने लगेंगे क्योंकि उनको ज्यादा टैक्सेस जो है वो पे करने पड़ेंगे। तो ये टैक्स वाला जो क्लॉज है ना, ये भी आप चाहो तो कहीं पर मेंशन कर सकते हो, जिसको आप मेंस में लिख सकते हैं इस वाले पॉइंट को, क्योंकि ये वाला पॉइंट भी आपके इस आर्टिकल में मेंशन नहीं है, मैंने अपनी वो नॉलेज सोर्स से आपको ये वाली चीज बताई है, राइट। क्योंकि कुछ कुछ चीजें ऐसी होती हैं जो पढ़ाते समय मुझे ध्यान में आती है और मैं चाहता हूं कि वो सब चीजें आप अपने मेन्स में उपयोग करें, राइट। तो इस पर मैंने आपको बताया ना, चाइना की जो लेबर फोर्स है उस पर इंपैक्ट पड़ेगा, उस पर बर्डन पड़ेगा, राइट।
कुछ एक्सपर्ट्स का तो इवन ये भी कहना है कि चाइना अमीर बनने से पहले ही बूढ़ी हो जाएगी। इसका मतलब क्या है, इन्होंने सीधे सीधे बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव जो चाइना की है B R I one belt one road initiative के नाम से जो जानी जाती है, बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव, तो इस पर हाईलाइट किया है कि क्योंकि इस इनिशिएटिव के थ्रू चाइना के पास आगे चल के पोटेंशियल है बहुत बहुत अमीर बनने का, राइट। और इवन इतना पोटेंशियल कई बार बताया जा रहा है, कई रिकॉर्ड्स के थ्रू बताया जा रहा है कि पूरे दुनिया भर में सबसे रिचेस्ट कंट्री जो है ये बन सक, बन सकती है, राइट। बट रिच बनने से पहले ही चाइना जो है वो बूढ़ी हो जाएगी क्योंकि ओल्ड पॉपुलेशन, एजिंग पॉपुलेशन बहुत ज्यादा है और लेबर फोर्स पर इसका बहुत ज्यादा इंपैक्ट पड़ेगा, हेल्थ केयर पर स्पेशली इंपैक्ट पड़ने वाला है। तो ये वाली चीज यहाँ पर बताई जा रही है, तो ये चिंता वाली बात है। अब चाइना ने ये चीज को चेंज करने के लिए क्या प्रयास किए हैं, तो चाइना ने अपनी जो ये वाली वन चाइल्ड पॉलिसी वाली जो रूल था उसको इसने हटा दिया है और इसने अलाउ कर दिया है 2016 में कि चाइना के अंदर जो कपल्स हैं वो दो बच्चों को बर्थ दे सकते हैं, राइट। तो ये वाली चीज इसने बोली। लेकिन खासकर बड़े शहर में बदलती जीवन शैली, जो लाइफस्टाइल जो बड़े शहरों में जो चेंज होती जा रही है और बड़े परिवारों की घटती प्राथमिकताएं, राइट, के चलते इसका कोई विशेष प्रभाव नहीं पड़ रहा है। तो इस पर कोई प्रभाव नहीं पड़ रहा है, राइट, क्योंकि लोगों की लाइफस्टाइल वगैरह भी काफी ज्यादा चेंज हो गई है। और इवन चाइना के अंदर तो ऐसे भी आंकड़े सामने आए हैं या फिर ऐसे भी आप कह सकते हो कि रिपोर्ट सामने आई है जिसमें यह भी बताया गया कि चाइना की जो वन चाइल्ड पॉलिसी के कारण प्रॉब्लम ये हुई है कि चाइना के अंदर काफी सारे लोग ऐसे भी रह रहे हैं जिन जिनका कोई रिकॉर्ड नहीं है, यानी कि बिना रिकॉर्ड के लोग रह रहे हैं, यानी कि बिना सिटीजनशिप के भी आप कह सकते हैं, तो वो चाइनीज ही, मतलब चाइनीज पेरेंट्स ने उनके बच्चों को जन्म दिया है, बट अब वन चाइल्ड पॉलिसी के कारण उन्हें अपने दूसरे जो जिनको बच्चों को जन्म दिया था उनको रजिस्टर नहीं करवाया, राइट। तो वो रजिस्टर नहीं है क्योंकि फैमिली को बचना था चाइना के कड़क नियमों से, तो उन्होंने बच्चे तो पैदा कर लिए बट उसको रजिस्टर नहीं कराया। तो ये वाला भी सिनेरियो कहीं ना कहीं चाइना के अंदर है और इससे रिलेटेड कुछ रिपोर्ट्स भी आई हैं, राइट। अब चाइना के अंदर अगर अनरजिस्टर्ड लोग होंगे, अनरजिस्टर्ड लोग होंगे तो इसका भरपूर तरीके से टेररिस्ट जो है वो उपयोग कर सकते हैं, क्योंकि टेररिस्ट को तो वही लोग चाहिए जिनका कोई रिकॉर्ड ना हो, जिससे कि ट्रेस ना कर पाए किसी को कोई, है ना। तो ये वाली चीज भी है। तो ऐसी कुछ चीजें होती है, फिर इससे क्राइम बढ़ता है, इलीगल चीजें हम लोग को देखने को मिलती है बहुत सारी एक कंट्री के अंदर। तो ये ये सब भी इससे जुड़ी चिंताएं हैं कुछ। तो देखो सवाल ये उठ सकता है कि चाइना ने वन चाइल्ड पॉलिसी को अडॉप्ट क्यों किया था, तो इसके पीछे थी माल्थुसियन थ्योरी, माल्थुसियन के सिद्धांत इसके पीछे थे, राइट। माल्थुसियन के सिद्धांत ये कहते हैं अगर किसी कंट्री के अंदर भारी मात्रा में पॉपुलेशन ग्रोथ होगी तो उस कंट्री के अंदर इकोनॉमिक और एनवायरमेंटल इश्यूज जो है, कैटास्ट्रॉफी जो हम लोग को देखने को मिल सकती है, विनाश जो है वो बहुत ज्यादा हो जाएगा। तो और इवन जो फूड शॉर्टेज बहुत ज्यादा हो जाएगा। अब ये फूड शॉर्टेज की चीज समझो आप, जैसे कि एग्जाम्पल के तौर पर एक कंट्री के अंदर सिर्फ एक ही खेत है, ठीक है, मैं एग्जाम्पल दे रहा हूं आपको समझाने के लिए। इस खेत से पांच लोगों का खाना जो है वो पर्याप्त हो जाता है, यानी कि पेट भर जाता है पांच लोगों का एक खेत से। अब खेत तो एक ही है, यानी कि रिसोर्सेज जो है वो लिमिटेड है, बट अगर जनसंख्या बढ़ जाए, जैसे आगे चल के कुछ सालों के बाद ये पांच नहीं रिप्रोड्यूस करके ये पंद्रह हो जाए, तो क्या एक खेत में पांच लोगों का पेट पर्याप्त भरता था?
15 लोग होंगे तो पर्याप्त भर पाएगा क्या? नहीं भर पाएगा, क्योंकि रिसोर्सेज लिमिटेड है और अगर उस लिमिटेड रिसोर्सेज पर ज्यादा लोग अगर आ जाएं, ज्यादा लोग निर्भर होने लगे तो प्रॉब्लम्स बहुत ज्यादा बढ़ जाएगी। इसी बात की चिंता थी कि अगर पॉपुलेशन बढ़ जाती है तो चाइना कहां से खिलाएगा अपनी जनता को खाना, राइट। तो ये भी एक बड़ा इशू है क्योंकि रिसोर्सेज लिमिटेड है, है ना। तो माल्थुसियन थ्योरी के बारे में थोड़ा सा मैं आपको डिटेल में समझाता हूं। थॉमस रॉबर्ट माल्थुस ये पहले इकोनॉमिस्ट थे जिन्होंने सिस्टमेटिक थ्योरी ऑफ पॉपुलेशन का प्रपोजल रखा था, प्रस्तावित किया था systematic theory of population. Question ये आ सकता है कि पहले बताइए पहले कौन व्यक्ति थे, पहले इकोनॉमिस्ट कौन थे जिन्होंने सिस्टमेटिक थ्योरी ऑफ पॉपुलेशन को प्रस्तुत किया था? तो माल्थूस आपको ध्यान में रखना है, इनकी माल्थुसियन थ्योरी हमें देखने को मिलती है। इन्होंने कहा था अगर पॉपुलेशन को हम चेक नहीं करेंगे, अनचेक्ड पॉपुलेशन होगी, राइट, तो हमें देखने को मिलेगा उसके कारण बहुत सारी प्रॉब्लम्स राइज हो सकती हैं, बहुत सारी परेशानियों को ये जन्म दे सकती है जनसंख्या की वृद्धि, अनियंत्रित जनसंख्या की वृद्धि, राइट। और वन चाइल्ड पॉलिसी से जुड़ी अच्छी बातें, उसका लाभ हम लोग को क्या देखने को मिला था, तो ओवर पॉपुलेशन की जो प्रॉब्लम्स है, जो बर्डन है, उसको रिलैक्स करने में ये मदद करी थी इस पॉलिसी ने। और कुछ लोग जो है, कुछ फैमिलीज जो है, इसे बिल्कुल प्रैक्टिकल भी मानती हैं, प्रैक्टिकल भी समझती है कि हाँ बिल्कुल सही बात है। और ये गरीबी रेट को, निर्धनता दर को जो है वो भी कम करती है वन चाइल्ड पॉलिसी, राइट, क्योंकि कम लोग रहेंगे, कम जनसंख्या रहेगी तो रिसोर्सेज इक्वली जो है वो बटेंगे, शेयर होंगे। अब इससे जुड़ी खामियां हम लोग को क्या देखने को मिलती है, तो unequal enforcement one child policy का असमान प्रवर्तन हम लोग को देखने को मिलता है, या अनइक्वल तरीके से लागू हुई, कुछ ने फॉलो किया कुछ ने नहीं फॉलो किया, राइट। मैंने आपको जैसे बताया था कि आ, लोग जो है वो कुछ रजिस्टर करा रहे थे, कुछ नहीं करवा रहे थे। ह्यूमन राइट्स का उल्लंघन, राइट, क्योंकि एक, एक पर्टिकुलर कपल के ऊपर प्रेशर क्रिएट किया जा रहा है कि अरे आपको सिर्फ एक ही बच्चे को पैदा करना है, वो उनकी पर्सनल चॉइस होनी चाहिए थी, बट सरकार जो है वो इस प्रकार से प्रेशर क्रिएट कर रही है, राइट। वर्क पॉपुलेशन को श्रिंक करना, युवाओं की पॉपुलेशन जो है उसको कम करना, राइट। जैसे मैंने आपको बताया आज की रेट में क्या है, एजिंग पॉपुलेशन बढ़ रही है, बूढ़ों की पॉपुलेशन बढ़ रही है, राइट, वर्किंग एज वाले की पॉपुलेशन कम है, तो ये वाली चीज हो गई ना। इसके अलावा इंबैलेंस, बहुत ज्यादा इंबैलेंस हम लोग को देखने को मिला स्ट्रॉन्ग कल्चरल प्रेफरेंस में बॉयज के लिए लेबर और वर्क के लिए, क्योंकि देखो कहीं ना कहीं कुछ लोग जो थे वो अबॉर्शन और ये सब चीजों में इन्वॉल्व हो गए थे, राइट। वो पहले से चेक करा लेते थे कि उनके जो बेबी है वो फीमेल बेबी है या मेल बेबी है, और अगर फीमेल बेबी है तो फिर उसको जो है वो खत्म करवा रहे थे, राइट। जैसे आपको पता है फीमेल इन्फेंटिसाइड हम लोग को देखने को मिलती है, जो इंडिया में भी है, अभी भी है, हम लोग नकार नहीं सकते कि बिल्कुल नहीं है, आज भी है। आज भी ऐसे कुछ घटिया लोग हैं जिनका दिमाग अभी तक विकसित नहीं हुआ है, वो आज भी इस तरीके की जेंडर बायसनेस वाली चीज करते हैं, राइट, कि प्राथमिकता जो है वो बॉय को देते हैं गर्ल चाइल्ड के ऊपर।
चलो एनीवेज फिर भी सोसाइटी धीरे धीरे करके हमारी चेंज हो रही है। चाइना के अंदर भी है इस प्रकार की सोच, क्योंकि उनको पता है कि अगर बॉय जो है वो पैदा नहीं होगा तो फिर ऑब्वियसली बात है वर्कफोर्स में वो कंट्रीब्यूट नहीं करेगा। इस प्रकार की सोच है, उनको क्या पता कि गर्ल्स भी जो है वो वर्कफोर्स में इक्वली और उनसे ज्यादा ही कंट्रीब्यूट करती हैं, राइट। तो ये वाली चीज हम लोग को देखने को मिलती है। एबॉर्शन, जैसे मैंने आपको बताया, फीमेल इन्फेंटिसाइड और एबॉर्शन में बढ़ोतरी। Extra babies end up being illegal and never becoming citizen, वही चीज जो मैं आपको बता रहा था कि चाइना के अंदर जो एक्स्ट्रा बेबीज होते हैं उनको वो रजिस्टर नहीं कराते तो वो इलीगल हो गए, राइट। और इसके अलावा intrudes on people's personal values and opinion, वही मैंने आपको बताया कि जिन लोगों की जो मतलब उनके पर्सनल जो ओपिनियन है, पर्सनल जो विचार है, पर्सनल जो डिसीजन है, उसको नकारा गया, राइट। मतलब कि सरकार ने जैसा बोला उन्हें, उन्हें लोगों को फॉलो करना होगा सरकार की बातें, राइट। तो ये वाली चीजें हैं। तो इसके बारे में आप लोग को थोड़ा सा आइडिया होना चाहिए, जानकारी होनी चाहिए इस चीज से रिलेटेड, राइट। ये जो पॉइंट्स मैंने आपको बताया पॉपुलेशन से रिलेटेड। अब पेपर टू के टॉपिक्स को कवर करेंगे। पेपर वन से रिलेटेड एक ही टॉपिक था, जल जीवन मिशन। ये टॉपिक कई बार जो है वो न्यूज में आ चुका है, पहले भी हम लोग इसको कवर कर चुके हैं। तो बताया जा रहा है कि जो यूनियन टेरिटरी है पुडुचेरी की, वो चौथी स्टेट यूटी बन गई है, गोवा, तेलंगाना, अंडमान एंड निकोबार आइलैंड के बाद फोर्थ नंबर पर पुडुचेरी हम लोग को देखने को मिल रही है, जो कि अश्योरेंस प्रोवाइड करा रही है कि वहां के हर एक रूरल होम जो है, गांव क्षेत्र में जो घर है, तो हर एक गांव क्षेत्र में घर जो भी है तो वहां पर टैप वाटर प्रोवाइड किया जा रहा है जल जीवन मिशन के थ्रू। यानी कि सभी घरों में, गांव क्षेत्र के सभी घरों में जो है वो नल कनेक्शन जो है वो लगा दिए गए हैं इस जल जीवन मिशन के थ्रू। तो ये पुडुचेरी चौथी यूटी जो है वो हम लोग को देखने को मिली, स्टेट यूटी, मतलब कि गोवा, तेलंगाना, अंडमान एंड निकोबार के बाद चौथे नंबर पर पुडुचेरी आ रही है। जल जीवन मिशन के बारे में बात करें गाइस तो 55 लीटर पानी हर व्यक्ति को हर दिन जो है वो हर एक रूरल हाउस होल्ड पर मिलना चाहिए, यानी कि गांव क्षेत्र में जो घर है, राइट, तो हर एक घर में पानी का कनेक्शन होना चाहिए और हर एक व्यक्ति को 55 लीटर पानी हर दिन मिलना चाहिए। तो ये इनका मेन टारगेट है, राइट। और ये functional house hold tap connection के थ्रू, यानी कि वही पीने के पानी जो हम लोग बोलते हैं, घरेलू नल कनेक्शन जिसे हम लोग बोलते हैं, तो 2024 तक का इनका टारगेट है। हमेशा टारगेट याद रखा करो कि वर्ष 2024 तक इन्हें हर एक गांव क्षेत्र में हर एक घर पर पीने का पानी जो है वो लगवाना है, राइट। इस पर ये फोकस करती है। अब कौन सी मिनिस्ट्री इसके पीछे है, इस पर्टिकुलर मिशन के पीछे? मिनिस्ट्री ऑफ जल शक्ति, आप ध्यान में रखिए। आप मुझे बताइए जरा नीचे कमेंट बॉक्स पर लिखकर मिनिस्ट्री ऑफ जल शक्ति का पुराना नाम क्या था, जल्दी बताइए नीचे कमेंट बॉक्स पर लिखकर। अब देखिए प्रायोरिटाइज किसको करना है, एफ एच टी सी को प्रायोरिटाइज करना है, functional house hold tap connection को, इसको प्रायोरिटी देनी है, राइट। क्वालिटी अफेक्टेड एरियाज में जहां पर पानी की क्वालिटी जो है वो खराब है, राइट, तो उस जगह पर जो है वो प्रायोरिटी देनी है। जो भी विलेज ड्रॉट प्रोन हम लोग को देखने को मिलते हैं, जिस भी गांव में सूखा पड़ जाता है तो उन गांव को प्रायोरिटी पे रखना है, डेजर्ट एरियाज को प्रायोरिटी पे रखना है। संसद आदर्श ग्राम योजना के तहत जितने भी गांव हैं तो उनको प्रायोरिटी पे रखना है। तो ये सब कुछ प्रायोरिटी एरियाज हैं, राइट, इस पर्टिकुलर मिशन के अंडर, यानी कि इन इन फलाना फलाना जगहों पर पहले सबसे पहले जो है वो कनेक्शन लगवाए जाएंगे इस मिशन के थ्रू।
फंक्शनल टैप कनेक्शन यानी कि पीने का पानी का कनेक्शन जो है ये स्कूल्स में, आंगनवाड़ी सेंटर में, ग्राम पंचायत की बिल्डिंग में, हेल्थ सेंटर में, वेलनेस सेंटर पे और कम्युनिटी बिल्डिंग में प्रोवाइड कराने की बात की गई है। Technological intervention, removal of contaminants where water quality is an issue, यानी कि यहां पर यह भी बताया गया कि जिस भी जगह पर जल गुणवत्ता की समस्या है, यानी कि पानी की क्वालिटी खराब है, तो उस स्थान पर कुछ टेक्निक का उपयोग करना है जो कि कंटामिनेंट्स को रिमूव कर सके, यानी कि ये जो प्रदूषण मुक्त जो है वो उस पानी को कर सके, जो भी खराब है, खराब चीजें, खराब कंटेंट उस पानी के अंदर डले हुए हैं उसको रिमूव कर सके। इसके इंप्लीमेंटेशन की बात करें गाइस तो इसको कौन इंप्लीमेंट करती है, तो जल जीवन मिशन जो है ये जन आंदोलन क्रिएट करती है कि सभी लोग जो है वो आंदोलन करें पानी के लिए, राइट। सभी लोग को तैयार किया जाता है कि पानी के लिए जो है वो आंदोलन करें, राइट, और सभी लोग जो है वो अपने आप को प्रायोरिटी बनाएं, राइट, कि सभी को जो है वो पानी का कनेक्शन चाहिए। तो ये मिशन जो है ये कम्युनिटी अप्रोच के ऊपर आधारित है, जल के प्रति सामुदायिक दृष्टिकोण पर आधारित है और इसके तहत मिशन के प्रमुख घटक के रूप में व्यापक जानकारी, शिक्षा और संवाद को शामिल किया गया है। एक्सटेंसिव इंफॉर्मेशन, एजुकेशन और कम्युनिकेशन को एज अ की कंपोनेंट के तौर पर इस मिशन के लिए शामिल किया गया है। और ये मिशन फंड शेयरिंग पर आधारित है। अगर हम लोग बात करें हिमालय और नॉर्थ ईस्टर्न क्षेत्र की, तो वहां पर केंद्र सरकार 90% कंट्रीब्यूट करती है और राज्य सरकार वहां की नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट और हिमालयन स्टेट की 10% कंट्रीब्यूट करती है इस मिशन के लिए, और दूसरी स्टेट के लिए 50-50 और यूटी के लिए 100% केंद्र जो है वो फंडिंग ऑफर करती है। तो ये सिंपल से पॉइंट्स है जिसको आपको थोड़ा सा ध्यान में रखना है। जेरूसलम में क्या हुआ है और जेरूसलम में होने वाली आज की घटनाओं का कारण क्या था। अभी रिसेंटली एक अटैक हम लोग को जेरूसलम में देखने को मिला है। इजराइल और पैलेस्टीन आपस में भिड़ गए हैं। अभी फिर से ये घटना हम लोग को देखने को मिली है, तो इस पर चर्चा करते हैं। इस स्टोरी की तरह इस चीज को समझिएगा, तब जाकर बहुत अच्छे से ये टॉपिक समझ में आएगा। तो अप्रैल के मिड में रमजान शुरू होने के बाद से इजराइल की सेना और पैलेस्टीन के बीच जेरूसलम में तनाव बढ़ता जा रहा है। अभी रिसेंटली इजराइल की जो आर्म फोर्सेस हैं, सशस्त्र बल जो हैं, उसने जेरूसलम के हरम अश शरीफ हरम अश शरीफ में स्थित अल अक्सा मस्जिद पर हमला कर दिया। इसकी जवाबी कार्रवाई में इस्लामिक आतंकवादी समूह, एक इस्लामिस्ट मिलिटेंट ग्रुप हम लोग को देखने को मिलता है हमास, इनके द्वारा दर्जनों रॉकेट दागे गए। और आपको बता दें गाजा पट्टी पर हमास का नियंत्रण हम लोग को देखने को मिलता है। गाजा जो है वहां पर ये इस्लामिस्ट मिलिटेंट ग्रुप जो है ऑपरेट करती है, राइट। जेरूसलम से रिलेटेड कुछ चीजों की बात करें गाइस, तो शुरू से ही, बहुत पहले से ही जेरूसलम को लेकर इजराइल और पैलेस्टीन के बीच में कॉन्फ्लिक्ट, संघर्ष हम लोग को देखने को मिलते आ रहे हैं बहुत समय से, राइट। और पहले दोनों ही क्लेम करते हैं कि जेरूसलम जो है वो उनकी कैपिटल है। और 1947 की संयुक्त राष्ट्र विभाजन योजना जो है, यूनाइटेड नेशन पार्टीशन प्लान, जो हम लोग को ओरिजिनल प्लान जो देखने को मिलता है 1947 का, उसके जो मूल दस्तावेज है उसके अनुसार जेरूसलम को एक अंतर्राष्ट्रीय शहर बनाया जाना प्रस्तावित था। जेरूसलम को इंटरनेशनल सिटी बनाना था, ये प्रपोजल जो है वो रखा गया था इस यूनाइटेड नेशन पार्टीशन प्लान के तहत। बट फिर क्या हुआ, 1947 के बाद 1948 में पहला अरब इजराइल युद्ध हम लोग को देखने को मिला, जिसमें इजराइल ने इस जेरूसलम के जो पश्चिम एरिया है, वेस्टर्न हाफ जो इस जेरूसलम का है, उसे इजराइल ने कैप्चर कर लिया, अपने कंट्रोल में कर लिया, कब्जा कर लिया। और जॉर्डन ने, जॉर्डन इसी के बगल में हम लोग को देखने को मिलती है कंट्री, उसने ईस्टर्न पार्ट जेरूसलम का कब्जा कर लिया, राइट। तो ये चीज हम लोग को देखने को मिली। और ईस्टर्न पार्ट में हम लोग को देखने को मिला था ओल्ड सिटी थी जो कि हरम एस शरीफ की हम लोग को देखने को मिली थी, राइट। हरम एस शरीफ की ओल्ड सिटी थी वहां पर, उस जगह पर। और अल अक्सा मस्जिद जो है जिस पर अभी रिसेंटली हमला हुआ है, तो इस्लाम धर्म की तीसरी सबसे पवित्र स्थल के तौर पर यह जाना जाता है अल अक्सा मस्जिद, राइट। मैंने भी आपको बताया था, दोबारा से रिपीट करता हूं कि इजराइल की आर्म फोर्सेज ने इस मस्जिद पर, अल अक्सा मस्जिद पर हमला कर दिया है, राइट। और अल अक्सा मस्जिद जो है, आपको बता दें कि इस्लाम धर्म का तीसरा सबसे पवित्र स्थल है। तो क्वेश्चन यहां से भी बन सकता है कि अल अक्सा मस्जिद कहां पर है, तो आपको ध्यान में रखना है इजराइल या पैलेस्टीन या जेरूसलम, आपको थोड़ा सा ध्यान में रखना है, या फिर और डिटेल में ध्यान रखना है तो आप ध्यान में रखिएगा हरम अश शरीफ, ठीक है। बट वैसे इतना नहीं आएगा, इजरायली आपसे पूछा आएगा, ठीक है। हरम अश शरीफ जो है इसके भीतर चट्टानी गुंबद यानी कि डोम ऑफ रॉक स्थित हम लोग को देखने को मिलती है, राइट। यानी कि डोम ऑफ रॉक जो है ये हरम अश शरीफ जो कि नोबल सेंचुरी है तो वहां पर स्थित है। इजराइल ने 1967 में हुए छह दिवसीय युद्ध, सिक्स डेज का वॉर हम लोग को 1967 में देखने को मिला था, उसमें इजराइल ने पछेड़ डाला था। जॉर्डन ने जिस एरिया पर कब्जा किया था, मतलब ईस्टर्न एरिया पर जो कब्जा किया था उस, उसको वापस ले लिया इजराइल ने इस युद्ध में, और बाद में इसे अपने राज्य में शामिल कर लिया था। तो ये वाली चीज हम लोग को देखने को मिली थी। सिटीजनशिप को लेकर, नागरिकता को लेकर भी मुद्दे हम लोग को यहां पर देखने को मिलते हैं। तो अपने राज्य में शामिल करने के बाद, यानी कि जैसे ही जेरूसलम को इजराइल के अंदर शामिल किया इजराइल ने, तो उसके बाद इजराइल द्वारा पूर्वी जेरूसलम में बस्तियों का विस्तार किया गया। यानी कि इसने क्या किया, ईस्ट जेरूसलम में सेटलमेंट जो है वो उसको एक्सपेंड कर दिया कि वहां पर जो है वो, अ, इनके जो ज्यूज जो हैं, ज्यूज, क्योंकि इजराइल के अंदर ज्यूज की आबादी हम लोग को देखने को मिलती है, तो उनको वहां पर सेटल करना शुरू कर दिया, जिनमें अब लगभग 2,20,000 यहूदी निवास करते हैं। जो आज की रेट में जो ज्यूज हैं वो 2,20,000 हम लोग को यहां पर देखने को मिलते हैं।
और पूर्वी जेरूसलम में, ईस्ट जेरूसलम में पैदा होने वाले यहूदी जो हैं उनको इजरायली नागरिकता प्रदान की जाती है, जबकि शहर में रहने वाले जो पैलेस्टीनियंस जो हैं उनको सशस्त्र निवास परमिट दिए जाते हैं। तो पैलेस्टीन जो है गाइस, तो उनको मात्र और मात्र हमें देखने को मिलता है कंडीशनल रेसिडेंसी परमिट जो है वो प्रोवाइड की जाती है पैलेस्टीनियंस को, और ज्यूज जो है उनको सिटीजनशिप, इजरायली सिटीजनशिप प्रोवाइड की जाती है। यानी कि कहीं ना कहीं जो रेस जो है, रेस मतलब समझते हो ना आप, यानी कि धर्म, जाति और रेस वगैरह जिसको हम लोग बोलते हैं, तो उसके आधार पर जो है वो डिस्क्रिमिनेशन भी एक प्रकार का इजराइल के अंदर हमें देखने को मिल रहा है कि पैलेस्टीन जो पैदा हो रहे हैं, यानी कि पैलेस्टीन के जो बच्चे हैं तो उनको सिर्फ परमिट दिया जा रहा है यहाँ पर रहने का, बट ज्यूज के जो बच्चे हैं जो पैदा हो रहे हैं उनको सिटीजनशिप दी जा रही है। इजरायली कब्जे वाले वेस्ट बैंक, वेस्ट बैंक पर भी इजराइल का कब्जा हम लोग को देखने को मिलता है, और उसके अन्य हिस्से के विपरीत पूर्वी जेरूसलम में फिलिस्तीनियों को इजराइल की नागरिकता के लिए आवेदन करने की अनुमति है। और आपको बता दें कि सिटीजनशिप के लिए पैलेस्टीन जो है बहुत ही कम पैलेस्टीन जो है वो अप्लाई कर सकते हैं, और अभी तक किया भी बहुत ही कम पैलेस्टीन ने है, राइट, जो कि वेस्ट बैंक पर रहते हैं, राइट, यानी कि वेस्ट बैंक के हिस्से पर जो पैलेस्टीनियंस रहते हैं तो उनको ये थोड़ी सिटीजनशिप ऑफर करता है, रिलैक्सेशन उनको देता है। हालांकि बहुत कम फिलिस्तीनियों द्वारा इजराइल की नागरिकता के लिए आवेदन किया गया है, एप्लीकेशन बहुत ही कम जो है वो इन्होंने दी है सिटीजनशिप के लिए, राइट। तो ये वाली चीज है जिसके बारे में आपको एक आइडिया होना चाहिए। और समस्या का मूल कारण क्या है, यानी कि रूट कॉज हम लोग को इन प्रॉब्लम्स का क्या देखने को मिल रहा है, तो इजराइल पूरे जेरूसलम शहर को एकीकृत अपरिवर्तनशील राजधानी, यूनिफाइड इटरनल कैपिटल मानता है। यानी कि मैंने आपको बोला ना, कैपिटल को लेकर पूरा मुद्दा है कि दोनों ही जो है वो पैलेस्टीन भी जेरूसलम को अपनी कैपिटल मानते हैं, इजराइल भी जेरूसलम को अपनी कैपिटल मानता है। और इजराइल के इस दावे का पूर्व अमेरिका राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप ने समर्थन भी किया था। और यूनाइटेड स्टेट्स की पॉलिसी में आपको बताऊं, पहले यूनाइटेड स्टेट्स, आप हिस्ट्री में अगर थोड़ा सा पढ़ेंगे तो आपको पता लगेगा कि पहले यूनाइटेड स्टेट्स जो है पैलेस्टीन को सपोर्ट करती थी, बट अब यूनाइटेड स्टेट्स इजराइल को सपोर्ट कर रही है। क्योंकि देखो कहीं ना कहीं मतलब पता है यूनाइटेड स्टेट्स को भी कि मिडिल ईस्ट की जब बात होती है तो इजराइल एक ऐसी कंट्री है जो बहुत पावरफुल है, चाहे वो डिफेंस से रिलेटेड हो, चाहे वो अपनी इंटेलिजेंस से रिलेटेड हो। क्योंकि आपको पता होगा गाइस, जैसे कि हमारी जो है वो रॉ है, राइट, रॉ हमारी जो इंटेलिजेंस एजेंसी है, वैसे ही जो इजराइल है उसकी मोसाद है। और मोसाद जो इंटेलिजेंस एजेंसी है उसके बारे में कभी मौका मिले तो थोड़ा पढ़िएगा, इतनी स्ट्रॉन्गेस्ट इंटेलिजेंस एजेंसी है जितनी पूरे दुनिया भर में कहीं पर भी नहीं आपको मिलेगी, बहुत ही स्ट्रॉन्गेस्ट। और इजराइल एक छोटी सी कंट्री डिफेंस के मामले में भी जानी जाती है, हमें वेरियस रॉकेट्स वगैरह, रॉकेट लॉन्चर्स वगैरह भेजती है, सप्लाई करती है, राइट, वेरियस डिफेंस के सामान हमें भेजती है, राइट, और पूरे दुनिया भर को बेचती है, वो सेल आउट करती है।
राइट। तो यूएसए भी इजराइल को जो है वो सपोर्ट करता है, राइट। और यद्यपि अधिकांश अन्य देश इस दावे को मान्यता नहीं देते और काफी सारे लोग जो है वो पैलेस्टीन को सपोर्ट करते हैं। तो इस प्रकार से पूरा जो वर्ल्ड है वो पैलेस्टीन और, अ, इजराइल के सपोर्ट में भी बटा हुआ है कुछ एरियाज, राइट। और हालांकि अभी कुछ समय पहले आपको इस टॉपिक के बारे में तो अच्छे से पता होना ही चाहिए, क्योंकि कुछ समय पहले जो है वो डोनाल्ड ट्रंप ने मीटिंग भी करवाई थी और हुए भी हैं कुछ इजराइल और, अ, जो अरब कंट्रीज हैं उनके बीच में एग्रीमेंट्स हम लोग को, पीस टॉक्स हम लोग को देखने को मिली, समझौते देखने को मिले, पीस एग्रीमेंट्स हुए हैं, राइट, जिसके बारे में मैंने आपको बताया था। और जो पैलेस्टीन के जो लीडर्स हैं गाइस, उनका ये कहना है कि जब तक ईस्ट जेरूसलम जो है वो पैलेस्टीन की कैपिटल नहीं बन जाती तब तक वो किसी भी प्रकार के कॉम्प्रोमाइज फॉर्मूला को जो है वो, यानी कि शांति बनाए रखने वाले जो फॉर्मूला है, जो समझौता हम लोग को देखने को मिलते हैं शांति बनाने के लिए, तो उसको ये स्वीकार नहीं करेंगे, right, until unless East Jerusalem इनकी कैपिटल नहीं हो जाती पैलेस्टीन की। नेक्स्ट टॉपिक में आगे बढ़ने से पहले एक मैं आपको टास्क दे रहा हूं, आप मैप को अपने ओपन कीजिए, राइट। मैप आपके दीवार पर या फिर आपके दीवार पर आपने बड़ा सा वर्ल्ड मैप चिपका के रखा होगा, तो वहां पर जाइए और देखिए कि, अ, जो है वो जेरूसलम कहां पर है, राइट, वेस्ट बैंक कहां पर है, गाजा स्ट्रिप जो है वो कहां पर है, राइट। तो उस पर फिंगर रखिए। मैं चाहता हूं कि आप खुद से ये वाली प्रैक्टिस करें, जिससे कि, अ, मैं अभी चाहूं तो आपको मैप जो है वो दिखाकर बता सकता हूं कौन सी कौन सी चीज कहां कहां पर है, बट मैं चाह रहा हूं कि थोड़ी सी प्रैक्टिस खुद से करो। बट क्योंकि क्या होता है कि अगर थोड़ी सी हम लोग अलग से कुछ इंपॉर्टेंट चीजों पर एफर्ट अपना डालते हैं, खुद से थोड़ी रिसर्च करते हैं, तो वो लॉन्ग टर्म तक वाली चीज आपके ध्यान में रह-, रहेगी। तो एक बार ट्राई करो, जाओ और खुद से देखो गाजा स्ट्रिप कहाँ पर है, वेस्ट बैंक कहाँ पर है, जेरूसलम कहाँ पर है, डेड सी कहाँ पर है। तो ये सब चीजें यहीं पर ही आपको मिलेंगी, राइट। जॉर्डन की लोकेशन का है, इजिप्ट कहाँ पर है, इसराइल कहाँ पर है, तो ये सब पूरी लोकेशन को जो है वो थोड़ा सा आप देखो, राइट, अच्छे से, कि क्योंकि कई बार ऐसा आ जाता है कि आप इसको अरेंज करो नॉर्थ टू साउथ में, ईस्ट टू वेस्ट में, तो आपको ये सब लोकेशन पर थोड़ा सा ध्यान रखना जरूरी है। और six days war, six days war हुआ था इजराइल का, हम लोग को देखने को मिला था, इसके बारे में आपको पढ़ना है, ये आज का आपका टास्क है। इस टॉपिक को मैं पहले कवर करा चुका हूं। जिन भी स्टूडेंट्स को अगर पता है कि किस लेक्चर में मैंने ये वाला टॉपिक कवर कराया था, प्लीज नीचे कमेंट बॉक्स पर लिखकर बताइएगा। और एक और चीज आपको बतानी थी कि रिवीजन क्लासेस जो है वो शुरू कर रहा हूं मैं, मोस्ट प्रोबेबली आज ही आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा टेलीग्राम के चैनल पर, तो आप टेलीग्राम के चैनल को जरूर ज्वाइन कर लीजिए। तो रिवीजन क्लासेस आपकी शुरू कर रहा हूं जनवरी 2020 से लेकर, अ, जो है वो current affairs को अपन रिवाइज करेंगे, ठीक है, अभी तक के लेटेस्ट तक के। तो डेली जो है मैं सोच रहा हूँ कि करीब आधे घंटा 45 मिनट्स की आपकी क्लास को रखूं रिवीजन वाली। अब गाइस, वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने इंडियन वेरिएंट जो कोरोना वायरस का है उसे ग्लोबल कंसर्न जो है वो कहा है, क्लासिफाई किया है। वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने बी वन सिक्स वन सेवन को क्लासिफाई किया है, जो कि एक कोरोना वायरस का वेरिएंट है, पहली बार इंडिया में आइडेंटिफाई हुआ था। ग्लोबल वेरिएंट ऑफ कंसर्न इसे कहा गया है, वैश्विक चिंता का विषय के रूप में इसके इसे वर्गीकृत किया गया है, क्लासिफाई किया गया है। ये वेरिएंट जो वायरस का है पहली बार इंडिया में देखा गया था, इसलिए इसका नाम इंडियन वेरिएंट रखा गया है।
ये वेरिएंट को हालांकि यूके के द्वारा भी मई के स्टार्टिंग में क्लासिफाई किया गया था वेरिएंट अंडर इन्वेस्टिगेशन के तौर पर। 17 कंट्री से भी ज्यादा कंट्रीज में ये वेरिएंट फैल चुका है। और चिंता वाली बात यह है कि पिछले हफ्ते भारत सरकार ने कहा है कि कुछ राज्यों में कोरोना वायरस मामलों के हालिया वृद्धि, जो सर्ज हम लोग को केसेस में देखने को मिले हैं कोरोना वायरस के, बढ़ गए हैं एकदम से केसेस जो कोरोना वायरस के कुछ राज्यों में, उसका कारण ये डबल म्यूटेंट, म्यूटेंट वेरिएंट भी हो सकता है। तो ये वाली बात यहां पर बताई गई है। अब देखिए ये वायरसेस वगैरह जो है वो किस प्रकार से इमर्ज होते हैं, यानी कि इनके वेरिएंट्स, तो इसके बारे में न जाने कितनी बार हम लोग पढ़ चुके हैं। तो वेरिएंट ऑफ वायरस है वन और मोर म्यूटेशन, जो वायरस के जो वेरिएंट्स होते हैं वो उनके एक या एक से ज्यादा म्यूटेशन हम लोग को देखने को मिलते हैं, that differentiate it from other variant, जो दूसरे वेरिएंट से उसको डिफरेंशिएट कर देते हैं और वो सर्कुलेशन में होते हैं, राइट। तो म्यूटेशन के बाद वेरियस वेरिएंट बनते हैं और वेरियस वेरिएंट भी जो है वो एक दूसरे से फिर अलग होते हैं, डिफरेंशिएट होते हैं। और आपको बता दें कि गाइस कि वायरस का जो गोल होता है, लक्ष्य होता है, वो ऐसी स्टेज तक पहुंचने का होता है, ऐसे चरण तक पहुंचने का होता है जहां पर वो मनुष्यों के साथ रह सके, क्योंकि उसको जीने के लिए मनुष्य की आवश्यकता होती है, क्योंकि मनुष्य की बॉडी में ही वो सर्वाइव कर सकता है, राइट। तो उसका गोल मेनली ये होता है कि उसको ऐसे स्टेज तक पहुंचना है, वायरस को इस प्रकार से उसका अपने आप को वेरिएंट को ऐसा बनाना है कि वो ह्यूमन की बॉडी में जो है वो रह सके, राइट। अब जो एरर्स होते हैं वायरल आरएनए के, इसको हम लोग म्यूटेशन कहते हैं। जैसे कि फॉर एग्जांपल बहुत आसान भाषा में अगर मैं आपको इसको समझाऊं, जैसे कि हमारे जो पेरेंट्स हैं और हम हैं, हम अलग-अलग दिखते हैं, राइट, हमारे पेरेंट्स से। क्यों? क्योंकि म्यूटेशन हुआ, जीन्स में हम लोग को एरर्स चेंजेस देखने को मिले, और जब भी, भी जीन्स में जो एरर्स होते हैं, चेंजेस होते हैं, उसके कारण जो ऑफस्प्रिंग होता है, यानी कि एक वायरस जो रिप्रोड्यूस करता है मल्टीपल वायरस उसको, तो वो अलग होते हैं, डिफरेंट हम लोग को देखने को मिलते हैं, और उनकी इवन प्रॉपर्टीज भी डिफरेंट होती है, है कि नहीं? जैसे कि हम अपने पेरेंट्स से अलग हैं, हर मामलों में अलग हैं, फीचर के मामले में अलग हैं, कई बार तो बिहेवियर के मामले में भी अलग होते हैं, कई बार पेरेंट्स बहुत अच्छे होते हैं, बच्चा हरामी होता है, है कि नहीं? देखा होगा ये वाली चीज आप लोगों ने, राइट, कि बदमाश बच्चे हम लोग को देखने को मिलते हैं। और वायरस जो होते हैं इस म्यूटेशन के, उन्हें वेरिएंट कहते हैं, यानी कि जो म्यूटेट करते हैं वायरस, तो वो वेरिएंट हम लोग को देखने को मिलते हैं वायरस के। और वेरिएंट जो है वो सिंगल या मैनी म्यूटेशन से बनते हैं, यानी कि मल्टीपल टाइम म्यूटेशन हो गया तो भी वेरिएंट बन जाएगा, यानी कि जो ओरिजिनल वायरस है उससे बिल्कुल ही अलग जो है वो बन जाएगा, यानी कि बहुत सारी चीजों में अलग बन जाएगा। और यही एक प्रॉब्लम है जिसके चलते जो वायरस जो बहुत जल्दी म्यूटेट करते हैं, अलग-अलग उसके वेरिएंट्स आते हैं, तो उनको कंट्रोल करना भी मुश्किल हो जाता है। सार्स कोव टू वायरस की अगर हम लोग बात करें, न जाने कितनी बार भी इसके बारे में डिस्कस कर चुके हैं हम लोग, तो ये तेजी से इवॉल्व इसलिए हो रहा है लार्ज स्केल पर, लोगों को इन्फेक्ट पूरे दुनिया भर में इसलिए कर रहा है क्योंकि इसका म्यूटेशन हम लोग को बहुत तेजी से देखने को मिल रहा है, रेप्लिकेट ये बहुत तेजी से हो रहे हैं, राइट। वायरस जो है वो अपनी प्रॉपर्टी को चेंज कर रहा है, रेप्लिकेट कर रहा है। और B one six one seven variant के E four eight four Q और L four two five R, ठीक है, इस नाम के दो म्यूटेशन हम लोग को देखने को मिलते हैं, उत्परिवर्तनों हम लोग को देखने को मिलते हैं, इसकी पहचान की जा चुकी है। ये दोनों जो म्यूटेशंस हैं ये कई अन्य कोरोना वायरस वेरिएंट में अलग-अलग पाए जाते हैं, लेकिन भारत में ये दोनों पहली बार एक साथ देखे गए हैं।
यानी कि अलग-अलग वायरसेस में अलग-अलग ये इस प्रकार के म्यूटेशन दिख रहे थे, बट इंडिया के अंदर ये एक साथ रिपोर्ट किए गए हैं पहली बार। तो ये वाली चीज भी है। और वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने क्या चिंताएँ जो है वो इसको लेकर जताई हैं, तो बताया गया कि वेरिएंट ऑफ इंटरेस्ट जो है वो वेरिएंट ऑफ कंसर्न बन चुका है दो तरीकों से। पहला तरीका यह है कि if through a comparative assessment, यानी कि वायरस को अगर हम लोग कंपेयर करें, it has been demonstrated to be associated with increase in transmissibility और detrimental change in COVID-19 epidemiology, increase in virulence और change in clinical disease presentation और a disease in effectiveness of public health and social measure और available diagnostics, vaccine and therapeutics. अब देखो आसान भाषा में इस पूरी चीज को कि पहली, पहला जो चीज है जिसके कारण जो चिंता बनी है वो ये है कि एक तो इस वेरिएंट के अंदर फैलने की शक्ति जो है वो बहुत ज्यादा है कि एकदम से ये फैलता है। अब जब ये एकदम से फैलता है तो प्रॉब्लम क्या करता है, ये अपने आप को चेंज कर लेता है, राइट। तो उसकी चेंज करने की जो क्षमता है वो काफी ज्यादा है। अब जब ये अपने आप को चेंज करेगा तो ऑब्वियस सी बात है कि वैक्सीन के लिए, दवाइयों के लिए, ट्रीटमेंट के लिए स्पेस बचेगी नहीं, क्योंकि जिस एरिया पर टारगेट कर रहे हैं, अ, ट्रीटमेंट, अ, के लिए या वैक्सीन के लिए कि कोरोना वायरस के जिस एरिया पर टारगेट कर रहे हैं अगर वो ही चेंज हो जाता है तो ऑब्वियस सी बात है कि वो दवाई या वैक्सीन तो लगेगी नहीं, राइट, उस पर असर नहीं करेगी। तो ये वाली भी एक चिंता जुड़ी हुई है। Alternatively a variant may be classified as variant of concern by WHO in consultation with WHO SARS-CoV-2 virus evolution working group. तो इसको वेरिएंट ऑफ कंसर्न जो है वो तब कहा गया जब WHO ने इस वर्किंग ग्रुप के साथ कंसल्ट किया और फिर जो है वो बात समझी कि हाँ ये वेरिएंट ऑफ कंसर्न अब बन चुका है, यानी कि चिंता वाला वेरिएंट जो है वो बन चुका है, राइट। मेन प्रॉब्लम ये है इस वेरिएंट के साथ बहुत तेजी से ये, अ, जो है वो रिप्रोड्यूस करता है, बहुत तेजी से फैलता है, बढ़ता है, राइट, और बढ़ने के कारण ये चेंज होने लगता है, यानी कि म्यूटेशन करता है, उसमें चेंजेस आते रहते हैं। तो ये वाली एक बड़ी स्थिति हम लोग को इसकी देखने को मिलती है जो कि चिंताजनक बताई जाती है। अब देखो डेटर कमिटीज बेंगलुरु में क्यों बनाई गई हैं और इनका क्या रोल हम लोग को देखने को मिलता है, इनकी क्या भूमिकाएँ हैं, इस पर थोड़ी सी हम लोग बात करते हैं। तो कोविड नाइनटीन पैंडेमिक को लोकल लेवल पर मैनेज करने के लिए कर्नाटका स्टेट सरकार ने जो है वो decentralise triage and emergency response DETR committee जो है वो बनाई है वार्ड लेवल पर। जैसे वार्ड्स होते हैं ना, अलग-अलग वार्ड होते हैं जिनके पार्षद होते हैं, आपको पता होगा आप जिस जगह पर रह रहे हो आपका एक अलग वार्ड होगा, उसका एक पार्षद होगा, है ना। तो बेंगलुरु के अंदर प-, मतलब वार्ड लेवल पर कि पार्षद जो है वो मैनेज करें लोकल लेवल पर कोरोना वायरस को, जो, जो कि बहुत अच्छी चीज है ये, राइट। और एक बहुत अच्छा रिकमेंडेशन या सजेशन भी है जिसको आप मेंस में लिख सकते हैं। कोरोना वायरस को अगर कंट्रोल करना है तो जो पार्षद जो होते हैं, यानी कि वार्ड लेवल जो हम लोग को देखने को मिलते हैं, जो पार्षद जो होते हैं उस पर्टिकुलर एरिया को मैनेज करते हैं, मेंटेन करते हैं, राइट। तो वो रिस्पॉन्सिबिलिटी लें कि उस एरिया को मैनेज करने के ऊपर, कि अगर वहां पर आइसोलेशन है तो स्ट्रिक्ट आइसोलेशन रहे, कि वो सुनिश्चित करें ये पार-, पार्षद, राइट। तब जाकर चीजें जो है वो अच्छी ग्राउंड लेवल पर संभाली जा सकती है, लोकल लेवल पर संभाली जा सकती है। तो कोरोना वायरस पेंडेमिक को, अ, मेंटेन करने के लिए, मैनेज करने के लिए लोकल लेवल पर कर्नाटका सरकार ने ये गठन किया है इस कमेटी का। तो ये चीज ध्यान में रखना है, इस कमेटी का किसके द्वारा गठन किया गया, कर्नाटका सरकार के द्वारा। क्यों? कोरोना वायरस पेंडेमिक को लोकल लेवल पर मैनेज करने के लिए। थोड़ी बात करते हैं इस कमेटी के बारे में। तो ऑब्जेक्टिव ये है कि सरकारी रिस्पॉन्स को स्ट्रेंथन करना और कोरोना वायरस पेंडेमिक को मेंटेन करना, मैनेज करना, राइट। और ये जो टीम है, ये जो ग्रुप है गाइस, तो ये लोकलाइज एक्शन जो है वो डिस्ट्रीब्यूट करेगी decentralise system of disaster response के तौर पर, यानी कि डिजास्टर जब भी कहीं पर होता है तो लोकल लेवल पर चीजों को मैनेज करने का काम जो होगा वो इस ग्रुप का हम लोग को देखने को मिलेगा, राइट। ऑफिशियल्स के साथ मिलकर जो है ये काम करेंगे, साथ ही साथ कोऑर्डिनेशन में रहेंगे ऑफिसर्स के, वार्ड कमेटी मेंबर्स के, गवर्नमेंट ऑफिसर्स के, रिप्रेजेंटेटिव जो लोगों के हम लोग को देखने को मिलते हैं, राइट, पार्षद वगैरह जैसे हो गए, वॉलंटियर जो हम लोग को रेसिडेंट वेलफेयर एसोसिएशन के देखने को मिलते हैं, सिविल सोसाइटी ऑर्गेनाइजेशन के वॉलंटियर और डिजास्टर सपोर्ट इनिशिएटिव जो है, ये सब एक साथ मिलकर लोकल लेवल पर काम कर सकते हैं, जिससे कि पेंडेमिक को जो है वो रोका जा सके, क्योंकि लोकल लेवल पर काम करना बहुत ज्यादा जरूरी है, राइट। जैसे फॉर एग्जाम्पल एक वार्ड है, एक वार्ड पर पूरी निगरानी करने का कार्य अगर वो पार्षद कर लें तो ऑब्वियस सी बात है कि उस एरिया पर उसको पता है कि कहां पर जो है वो गेट है बाहर जाने का या आने का, तो वहां पर स्ट्रिक्ट वो बना सकते हैं अगर एक क्षेत्र को अगर प्रॉपर लॉकडाउन करना है चौदह दिन के लिए, क्योंकि हमारे यहाँ प्रॉब्लम यह है कि प्रॉपर लॉकडाउन हो नहीं पा रहा, इस वजह से भी जो है वो स्प्रेड हो रही है डिजीज, क्योंकि कुछ लोग हैं कि जो पॉजिटिव हो जाते हैं बट वो अपने आप को जो है वो मतलब नहीं रखते हैं आइसोलेशन पे, और फिर उनके कारण से दूसरे लोगों को जो है वो बीमारी स्प्रेड हो रही है, वायरस जो है वो स्प्रेड हो रहा है। तो स्ट्रिक्ट लॉकडाउन की बहुत ज्यादा आवश्यकता है, क्योंकि दूसरी कंट्री ने सिर्फ यही किया, आज, आज की रेट में दूसरी कंट्री ने स्ट्रिक्ट लॉकडाउन को फॉलो किया तब जाकर वो सुरक्षित है। बट हमारे यहाँ स्थिति खराब हुई है क्योंकि लोगों ने लॉकडाउन का मजाक उड़ाया, फॉलो नहीं किया प्रॉपर तरीके से। जो कायदा जो होना चाहिए चौदह दिन पंद्रह दिन या मैक्सिमम मैं बोल रहा हूं ना बीस दिन में स्थिति सुधर जानी चाहिए थी अगर लोग स्ट्रिक्टली लॉकडाउन का पालन करते तो। बट चीजें बिगड़ी है तो जनता है, लोग ही हैं जो कि रिस्पॉन्सिबल हैं चीजों को बिगाड़ने के ऊपर, राइट। बट अब क्या करें, अब वही तो कहते हैं कि literacy is very important, education is very important, जो कि हमारी कंट्री में कई बार लैक कर जाती है, राइट। समझदारी बहुत इंपॉर्टेंट है जो लैक कर जाती है। आपका क्या ओपिनियन है बताइएगा जरा नीचे कमेंट बॉक्स में लिख के। रोल्स और फंक्शन इस कमेटी के हम लोग को क्या देखने को मिलते हैं डेटर कमेटी के, तो they will act as a first point contact for those infected with COVID nineteen. तो जो भी कोविड नाइनटीन से इन्फेक्ट हुए हैं तो फर्स्ट पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट जो है उसके तौर पर ये एक्ट करेंगे, यानी कि जो भी इन्फेक्टेड पर्सन है उससे कनेक्ट करेंगे ये वार्ड मेंबर्स, राइट, या या ऑफिशियल जो अपॉइंटेड है इस पर्टिकुलर डिटर कमेटी के अंदर, राइट। कर्नाटका सरकार ने थ्री ई स्ट्रेटेजी बनाई है डब्ल्यूडीसी वार्ड डिटर कमेटी के लिए, राइट, कि जिससे कि वो कोविड नाइनटीन को मैनेज कर सके कॉम्प्रिहेंसिव तरीके से। तो इस पर थोड़ी सी बात करते हैं कि ये थ्री ई स्ट्रेटेजी क्या है। तो efficient admission, efficient discharge, empowering. तो देखो हॉस्पिटल्स के अंदर दाखिला उनको मिलना चाहिए, राइट, जिनको कोरोना वायरस है, जिनकी स्थिति खराब है, और एफिशिएंटली उनका इलाज होना चाहिए। हॉस्पिटल से जब वो निकलें तो उनका बेड जो है वो दूसरे को प्रोवाइड कराना चाहिए तुरंत एफिशिएंट मैनर में। और हॉस्पिटल्स को एम्पावर करो, डॉक्टर को एम्पावर करो, राइट, उनके मैनेजमेंट और सपोर्टिव सुपरविजन के साथ। तो ये वाली बात यहां पर बताई गई। इसके महत्व क्या है? तो सुपरविजन को इंप्रूव करना है better ward level COVID governance के लिए, राइट, कि ग्राउंड लेवल पर कोविड गवर्नेंस के लिए, लोकल लेवल पर कोविड गवर्नेंस के लिए जो है वो इंप्रूव करना है सुपरविजन को, मॉनिटरिंग को, राइट। वही चीज मैंने आपको बताया, जैसे चेक करके रखना है कि कहीं लॉकडाउन अगर लगा है तो लोग लॉकडाउन का मतलब प्रॉपर पालन कर रहे हैं कि नहीं कर रहे, क्योंकि आज भी मैंने देखा है काफी सारे लोग जो है वो लॉकडाउन के बावजूद घूमते हैं, राइट, अननेसेसरली, अननेसेसरली चक्री लगी हुई है लोगों के पैर में। ये नहीं समझ में आ रहा कि बाहर स्थिति कितनी खराब है, अपने साथ अगर वो वायरस लेकर आएंगे तो अपने पूरे परिवार की जान जो है वो खतरे में डाल सकते हैं। बट फिर भी पता नहीं क्या है। बट ठीक है, कुछ लोग हैं समझदार, बट बहुत सारे लोग समझदार नहीं हैं। ये बात फैक्ट है, सत्य है, इसको अपन इनकार नहीं कर सकते, इस चीज का इग्नोर नहीं कर सकते। गाइस, कोविड वैक्सीन से जुड़ी क्या चुनौतियां हैं इसके बारे में डिस्कस करेंगे। काफी इंपॉर्टेंट आर्टिकल है, ध्यान से सुनिएगा। तो हम लोगों ने प्राथमिकता दे रखी है 45 साल से ऊपर की आयु के लोगों को, राइट, जिनकी उम्र पैंतालीस साल के ऊपर की है उनको कोविड नाइनटीन की वैक्सीन लग रही है। अभी अभी जो विंडो जो है वो 18 से 45 आयु के लोगों के लिए भी जो है वो खोल दी गई है कि इनको भी वैक्सीन जो है वो प्रोवाइड की जाएगी। बट हमने देखा कि पिछले 8 हफ्तों में, राइट, बहुत तेजी से वैक्सीन की जो खुराक है, वैक्सीन के जो डोजेज हैं उनमें कमियां आई हैं, उनकी नंबर्स में डिक्रीज हम लोग को बहुत तेजी से देखने को मिला है और इन 8 हफ्तों में लोएस्ट लेवल पर जो है वो जा चुका है ये। और ये बात सच भी है, जैसे कि मैं अपने छोटे भाई के लिए चाह रहा था कि उसको वैक्सीन लग जाए, बहुत दिनों से चेक कर रहा हूँ बार बार कि जैसे 18 प्लस के लोगों के लिए विंडो ओपन हो जाए, तो बिल्कुल वो विंडो ओपन ही नहीं है, क्लोज्ड ही नजर आ रही है, राइट, क्योंकि वैक्सीन अवेलेबल नहीं, इतने डोजेज है नहीं अवेलेबल, राइट, क्लोज विंडो नजर आ रही है। हालांकि जनता भी ज्यादा है तो उसके कारण भी ये है कि एक जगह पर, क्योंकि मैनेज भी करना रहता है ना कि एक सेंटर पर 100 से ज्यादा लोगों को जो है वो अलाउ नहीं किया जा रहा है, राइट, क्योंकि मैनेज भी करना है, एक साथ नहीं, मतलब कि उनके लिए अलग अलग टाइम स्लॉट जो है वो दिए हुए हैं, तो वो सब चीज़ें भी मैनेज करना, तो इस कारणवश भी शायद नहीं होगा। बट पूरे मैंने अपनी पूरी सिटी में देख लिया, कहीं पर भी मिल ही नहीं रही है। 45 प्लस के लोगों के लिए तो मिल रही है, बट 18 टू 45 के लिए बहुत मुश्किल जा रही है। और मेरे को तो अभी लगेगी नहीं, क्योंकि मुझे डॉक्टर ने बोला है कि मुझे अभी कोविड हुआ है तो अराउंड 1 से वन एंड हाफ मंथ्स के बाद जो है वो लगा सकता हूँ मैं वैक्सीन।
चलो एनीवेज, और किसी अन्य बीमारी की तुलना में कोविड नाइन्टीन टीकों का विकास तेजी से किया जा रहा है, फिर भी इसकी आपूर्ति में कमी देखने को मिल रही है। तो सप्लाई जो है कोविड नाइन्टीन वैक्सीन का वो बहुत मतलब कम हम लोग को देखने को मिल रहा है, बावजूद उसके कि इसका डेवलपमेंट बहुत तेजी से हो रहा है। यानी कि कोविड नाइन्टीन की वैक्सीन बहुत तेजी से बन रही है, बट सप्लाई में कमी आ रही है। तो कुछ मुद्दों की बात करेंगे हम लोग, वैश्विक मुद्दे की बात करेंगे तो विशाल जनसंख्या, ह्यूज पॉपुलेशन एक बड़ा मुद्दा हम लोग को देखने को मिलता है। दुनिया भर में लगभग सात बिलियन लोग को टीका लगाया जाना है, जिसमें से अत्यधिक टीके दो खुराक के माध्यम से दिए जा रहे हैं। दो खुराक में टी मतलब हम लोग को वैक्सीन देखने को मिलती है। अतः जाहिर है कि मांग बहुत अधिक है, तो डिमांड ज्यादा है, सप्लाई कम है, तो डिमांड ज्यादा होने के कारण भी हम लोग को देखने को मिल रहा है कि वैक्सीन के डोज में कमी आ रही है। उपलब्ध टीकों में से अस्सी परसेंट से अधिक को पहले ही खरीदने का ऑर्डर दिया जा चुका है और दुनिया के कुछ चुनिंदा देशों द्वारा इनकी स्टॉक किया गया है। मतलब कि कुछ कंट्रीज ने इसको स्टॉक भी करके रखा हुआ है, अपने पास जो है वो वैक्सीन वगैरह जो का स्टॉक मेंटेन करके रखा हुआ है, राइट, जो कि वैश्विक आबादी के केवल बीस परसेंट का प्रतिनिधित्व करते हैं। यानी कि ऐसी कंट्री जहां पर मात्र बीस परसेंट ही पॉपुलेशन है पूरे दुनिया भर की, उनके पास बहुत ज्यादा स्टॉक है। मतलब कि मान के चलो पचास परसेंट से ऊपर का स्टॉक है। कहते तो यह है कि अस्सी परसेंट से ज्यादा का स्टॉक जो है वो इन्होंने मतलब ऑर्डर दे चुके हैं, तो वो वाली चीज है, बट बहुत ज्यादा इनके पास स्टॉक रखा हुआ है, तो इस प्रकार की जमाखोरी भी है। और यहां तक कि वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के कोवैक्स जैसे एफर्ट्स जो हैं उसमें भी हमें देखने को मिला कि अफ्रीकी आबादी के केवल एक परसेंट लोग ही अब तक वैक्सीन प्राप्त कर पाए हैं। मतलब एक परसेंट लोग ही अफ्रीका की पॉपुलेशन पर वैक्सीन का सप्लाई हो सका है। मतलब कि इसके थ्रू कहा गया था कि जो डेवलपिंग कंट्रीज है जहां पर केसेस जो है वो कोरोना वायरस के ज्यादा देखने को मिल रहे हैं, तो उन तक वैक्सीन की अवेलेबिलिटी की जाए, बावजूद उसके भी सप्लाई की कमी यहां पर नजर आ रही है। इमरजेंसी अप्रूवल में डिले देखने को मिला। अमेरिका ने अब तक सिर्फ तीन ही वैक्सीन को जो है वो अप्रूवल दिया है। पी फाइजर, मॉडर्ना और जेनसन जैसी वैक्सीन हम लोग को देखने को मिल रही है। इवन जो सबसे सस्ती वैक्सीन है एस्ट्राजेनेका, काफी अफोर्डेबल वैक्सीन है, इसको भी अभी तक अप्रूवल नहीं मिला है। और आपको बता दें अप्रूवल जो है रशिया की स्पुतनिक वी को रिसेंटली ब्राजील के अंदर डिनाई कर दिया। ब्राजील में रशिया की इस वैक्सीन जो है स्पुतनिक वी, इसको जो है वो अप्रूव करने से मना कर दिया। तो ये वाली चीज भी हम लोग को देखने को मिली, राइट। चाइना के सिनोवेक और सिनोफार्म की वैक्सीन अब तक वेस्टर्न कंट्रीज ने स्वीकारी नहीं है, मना कर दिया कि चाइना की वैक्सीन नहीं लेंगे, राइट। और भारत में क्या चुनौतियां हम लोग को देखने को मिल रही है, तो लिमिटेड सप्लायर, हमारे पास सप्लायर लिमिटेड है, मैन्युफैक्चरर लिमिटेड है, राइट। तो भारत के दो वैक्सीन, कोवैक्सीन की बात करें और कोविशील्ड की बात करें, इनके मैन्युफैक्चरर की सीमित क्षमता है, यानी कि ज्यादा ये मैन्युफैक्चर नहीं कर पाते। इस संदर्भ में एक बड़ी चुनौती है, राइट, यानी कि इस चीज में मैन्युफैक्चरिंग के मामले में इंडिया के अंदर एक बड़ी चैलेंज हम लोग को देखने को मिलता है। इस पर भी राज्य सरकारों और निजी अस्पतालों द्वारा लगभग वैक्सीन की आवश्यकताओं संबंधी आदेश दिए जा रहे हैं, जिन्हें पूरा करने में महीनों लग सकते हैं, राइट, महीनों लग सकते हैं। प्राइवेट हॉस्पिटल और स्टेट गवर्नमेंट जो है वो बहुत बड़े-बड़े ऑर्डर जो है वो इन मैन्युफैक्चरर्स को प्रोवाइड करा रहे हैं, यानी कि ह्यूज वैक्सीन के ऑर्डर प्रोवाइड करा रहे हैं, जिसको फुलफिल करने में भी इन मैन्युफैक्चरर्स को काफी टाइम लग सकता है। तो लिमिटेड सप्लायर हमारे यहाँ है। दूसरी क्या प्रॉब्लम हमारे यहाँ हम लोग को देखने को मिलती है, सप्लाई चेन में गैप है, राइट। अगर हम बात करें सप्लाई चेन की गैप की तो वो भी काफी बड़ा हम लोग को देखने को मिलता है। समग्र वयस्क आबादी का टीकाकरण करने में, यानी कि इतनी ह्यूज एडल्ट पॉपुलेशन को वैक्सीनेशन प्रोवाइड कराने में महत्वाकांक्षी कार्यक्रम जो एम्बिशियस प्रोग्राम जो हम लोग को देखने को मिलता है उसमें आपूर्ति श्रृंखला में एक बड़ा अंतर है, सप्लाई चेन में एक बड़ा गैप देखा गया है, राइट। क्योंकि ऑब्वियसली बात है बहुत सारी प्रॉब्लम्स है, राइट, कनेक्टिविटी की प्रॉब्लम्स है। अगर कनेक्टिविटी की प्रॉब्लम को भी छोड़ दें तो कोल्ड स्टोरेज भी हमारे पास नहीं है, क्योंकि ये सब वैक्सीन जो है वो कोल्ड स्टोरेज में ही जो है वो रह सकती है, इनको एक पर्याप्त टेम्परेचर चाहिए होता है। और आपको बता दें कि इंडिया की रैंक तीसरे नंबर पर है यूएसए और चाइना के बाद, राइट, टीकाकरण की संख्या के मामले में, वैक्सीन के एब्सोल्यूट नंबर के मामले में, परंतु भारत की केवल तेरह परसेंट आबादी को ही एक खुराक मिली है और लगभग दो परसेंट का पूरी तरह से टीकाकरण किया गया है। तो मेरे फादर और मदर जो है वो दो परसेंट और इवन नानी जी भी जो है वो दो परसेंट की आबादी में आ गए हैं, क्योंकि दोनों टीके उनको लग चुके हैं, राइट। तो आप भी बताइएगा आपका क्या एक्सपीरियंस है, आपके घर परिवार में किसी को लगी है तो बताइए। तो काफी सारे देशों ने पहले ही अपनी आधी से अधिक जो एडल्ट की जो पॉपुलेशन है, वयस्क आबादी जो है उसका टीकाकरण कर लिया है काफी सारे देशों ने, राइट। तो ये वाली चीज हम लोग को देखने को मिली। और इंडिया के अंदर और क्या प्रॉब्लम है, तो अनइक्वल प्रोक्योरमेंट प्रोसेस, असमान खरीद प्रक्रिया, संशोधित वैक्सीन खरीद प्रक्रिया शहरों और कस्बों में छोटे अस्पतालों के लिए चुनौती पैदा करती है, क्योंकि छोटे अस्पताल जो है वो ज्यादा खर्च नहीं कर पाते, राइट, वैक्सीन एकदम से प्रोक्योर नहीं कर पाएंगे, क्योंकि उनके बड़े समक्ष अस्पताल आसानी से वैक्सीन प्राप्त कर रहे हैं, जबकि उन्हें समस्या का सामना कर, सामना करना पड़ रहा है, क्योंकि कॉन्टैक्ट्स की बात होती है, राइट, कॉन्टैक्ट्स की बात हो गई और किसी बड़े अधिकारी से जुगाड़ तुगाड़ करके जो है वो अलाउ कर दिया, और छोटे अस्पताल में बड़ी प्रॉब्लम होती है। तो सबसे बड़ी प्रॉब्लम जो है वो है पैसों की मेडिकल बिजनेस में, राइट, क्योंकि जो बड़ा सप्लायर होगा, जो बड़ा कंसाइनमेंट खरीद लेगा, तो सप्लायर जो है वो बड़ा कंसाइनमेंट खरीदने वाले को तुरंत सप्लाई करेगा, है ना। जो कि स्वास्थ्य सुविधाओं के मामले में शहरी ग्रामीण, ग्रामीण विभाजन को और अधिक विरूपित करता है, राइट, कि हम लोग को जो देखने को मिलता है अर्बन रूरल डिवाइड जो है उसको और ज्यादा बड़ा कर देता है ये सब चीजें। जब हम लोग देखते हैं कि हेल्थ केयर के मामले में छोटे अस्पताल जो है उनको वैक्सीन हासिल करने में प्रॉब्लम हो रही है, बड़े अस्पताल को एक फोन में वैक्सीन आ जा रही है। और डिजिटल डिवाइड भी हमारे यहाँ बहुत ज्यादा है, डिजिटल विभाजन, क्योंकि आपको पता है कि वैक्सीन वगैरह जो है वो ऑनलाइन बुक हो रही है, स्लॉट्स ऑनलाइन बुक हो रहे हैं, राइट। तो ये मैंडेटरी जो किया गया है कि कोविन रजिस्ट्रेशन को, कि कोविन रजिस्ट्रेशन मैंडेटरी है, वो भी एक इशू है, राइट। किसका? न्यू डिसेंट्रलाइज्ड डिस्ट्रीब्यूशन स्ट्रेटेजी का, राइट। तो ये चीज हमें देखने को मिलती है जो संभवित रूप से टीकाकरण प्रक्रिया को कठिन बनाता है, राइट। क्योंकि काफी सारे लोग हैं, अ, जो इस प्रकार की ऑनलाइन चीजों को अ-, अच्छे से नहीं समझ पाते, नहीं हैंडल कर सकते, राइट, खुद ब खुद रजिस्ट्रेशन नहीं कर सकते, तो उनके लिए डिफिकल्टी है, राइट। और ये अपेक्षाकृत कम शिक्षित लोगों को, वो मैंने आपको बताया ना, जो ज्यादा शिक्षित लोग नहीं है, राइट, जिनको पता नहीं है, इवन शिक्षित होने के बाद भी काफी सारे लोग को पता नहीं होता कि कैसे बुक करना है, कैसे रजिस्टर करना है, उनको ये प्रोसेस के बारे में पता नहीं होता। तो इनको कोविन पोर्टल तक पहुँचने और उसके अंग्रेजी इंटरफेस का उपयोग करना उनके लिए चुनौतीपूर्ण बन चुका है। तो उस प्लेटफॉर्म पर जो है वो इंग्लिश ओनली इंटरफेस जो है तो उसको यूज करना उनके लिए एक प्रॉब्लम बन चुका है, राइट। काफी सारे लोग को तो यूज ही नहीं करना, वेबसाइट को सर्व नहीं करना आता काफी सारे लोगों को, आप जानते ही हैं इसके बारे में। और ये भी देखते हुए कि इंडिया की जो आधी आबादी है उस तक ही ब्रॉडबैंड इंटरनेट की पहुँच है, ब्रॉडबैंड इंटरनेट का एक्सेस है, राइट। और ग्रामीण टेली घनत्व जो हम लोग को देखने को मिलता है, रूरल टेली डेंसिटी जो है 60% से भी कम है। कहा जा सकता है कि अनिवार्य ऑनलाइन पंजीकरण प्रक्रिया शहरी केंद्रों के पक्ष में झुकी हुई दिखाई देती है, राइट। तो ये मैंडेटरी जो किया है ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन, उसका मतलब ये है कि ये अर्बन सेंटर्स के फेवर में है, रूरल एरियाज के फेवर में बिल्कुल नहीं है ये वाली चीज। बिहार, उत्तर प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड और मध्य प्रदेश देश के सबसे कम टेली घनत्व वाले राज्यों में से एक। और टेली डेंसिटी या टेलीफोन डेंसिटी क्या होता है, तो चाहो कहीं पर लिख लो इसके बारे में कि टेलीफोन डेंसिटी और tele density is the number of telephone connection, is the number of telephone connections for every 100 individuals living within an area. तो एक एरिया पर हर 100 लोगों में से कि, कितने लोगों के पास कनेक्शन है, तो उस चीज को टेलीफोन डेंसिटी कहा जाता है। और हमारे यहाँ क्या है, टेली घनत्व जो है, टेलीफोन डेंसिटी जो है वो सबसे कम इन पर्टिकुलर राज्यों में है, बिहार, उत्तर प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड, मध्य प्रदेश। स्मार्टफोन या कंप्यूटर के साथ साथ तकनीक तक कम पहुँच इसे और अधिक कठिन बनाती है। तो काफी डिफिकल्टी ये भी होती है कि जिन लोग के पास मान लेते हैं स्मार्टफोन भी नहीं है काफी सारे लोगों के पास, तो कंप्यूटर वगैरह भी नहीं है, यानी कि इस प्रकार की टेक्नोलॉजी नहीं है, तो वो भी जो है वो ये एक्सेस से दूर कर देती है, राइट। और वे फॉरवर्ड की बात करें गाइस, आगे क्या करना चाहिए, तो सबसे पहले तो प्रभावी और सुरक्षित टीकों की जल्द से जल्द जाँच करने, मतलब कि जो भी टीके जिनको अभी तक अप्रूवल नहीं मिला है तो उनको तुरंत इन्वेस्टिगेट करें और उनको अप्रूव करें, राइट, जिससे कि ज्यादा से ज्यादा और, अ, कंपनीज आए जो कि मैन्युफैक्चर करें टीकों को, राइट, वैक्सीन्स वगैरह को। और मौजूदा पूल में जोड़ने की इन्हें आवश्यकता है, मतलब कि इन्हें सप्लाई करने की जल्दी से जल्दी आवश्यकता है। मतलब कुल मिलाकर एक चीज हमने जो नोटिस करी थी वो ये है कि काफी सारी, जैसे अमेरिका ने भी मात्र 3 ही वैक्सीन को अभी तक अप्रूव किया, तो इन्वेस्टिगेशन करो, अप्रूव करो ज्यादा से ज्यादा वैक्सीन को, राइट, जैसे मार्केट में ज्यादा से ज्यादा वैक्सीन आए, जिससे कि सप्लाई की जो प्रॉब्लम है वो डिमांड के साथ जो है वो इक्वल हो जाए, राइट, जैसे कि सप्लाई हो सके ज्यादा से ज्यादा। और भारत के अंदर कोविड नाइनटीन वैक्सीन अभियान जो है, कोविड नाइनटीन वैक्सीन ड्राइव जो है, ये एक स्मरणीय मिशन होगा मॉन्यूमेंटल मिशन हम लोग को देखने को मिल रहा है। ना केवल अपनी आबादी का टीकाकरण करेगा, अपनी खुद की पॉपुलेशन को वैक्सीनेट करेगा, ना केवल बल्कि दुनिया के एक बड़े भाग के निर्माता के रूप में भी महत्वपूर्ण भूमिका निभा रहा है। तो हम लोग पूरे दुनिया भर में, पूरे दुनिया भर के अंदर लीड कर रहे हैं वैक्सीन प्रोड्यूसर के मामले में। ये मिशन टीकों के विकास और वितरण से जुड़े मुद्दों को संबोधित करते हुए कम से कम समय में सैकड़ों से लाखों लोगों को टीकों को कुशलता से प्राप्त करने के प्रयास में वृद्धि करेगा। और मतलब चालू ही है कि मतलब कि बहुत कम पीरियड ऑफ टाइम में हम लोग मिलियंस ऑफ लोगों को वैक्सीन जो है वो प्रोवाइड कराएंगे, डिस्ट्रीब्यूट करेंगे वैक्सीन मिलियंस ऑफ लोगों को, और इससे जुड़ी जो प्रॉब्लम्स जो आज की रेट में फेस हो रही है उसको जल्दी से जल्दी हम लोग जो है वो टैकल कर सकेंगे। तो ये था गाइस पूरा ओवरऑल टॉपिक। बहुत सारे पॉइंट्स को हम लोगों ने डिस्कस किया, ये बिल्कुल पॉइंट्स को याद रखना, मेंस में बहुत काम का ये वाला पॉइंट आपके लिए। नेशनल फाइनेंशियल रिपोर्टिंग अथॉरिटी की अब चर्चा करते हैं। बताया जा रहा है कि रिसेंटली हाल ही में नेशनल फाइनेंशियल रिपोर्टिंग अथॉरिटी, राष्ट्रीय वित्तीय रिपोर्टिंग प्राधिकरण, इन्होंने लेखा मानकों के ड्राफ्ट और ऑडिटिंग मानकों से संबंधित मुद्दों पर एनएफआरए के कार्यकारी निकाय की सहायता और सलाह के लिए एक तकनीकी सलाहकार समिति का गठन किया है। देखो, आपको ध्यान में रखना है, एनएफआरए ने एक बेसिकली टेक्निकल एडवाइजरी कमेटी जो है इसको कॉन्स्टिट्यूट किया है, इसका गठन किया है। किस चीज के लिए? कि एनएफआरए की जो एग्जीक्यूटिव बॉडी है उसकी मदद कर सके। ये किस चीज में मदद कर सके? ड्राफ्ट करने में अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स और ऑडिटिंग स्टैंडर्ड्स को, ठीक है। अकाउंटिंग स्टैंडर्ड और ऑडिटिंग स्टैंडर्ड मतलब कि जब भी, भी कभी अकाउंटिंग करते हैं, राइट, जैसे कि सीए वगैरह जो है वो अकाउंटिंग कर रहे हैं, राइट, या ऑडिटिंग वगैरह कर रहे हैं, तो उस दौरान किन किन चीजों को ध्यान में रखना है, क्या क्या स्टैंडर्ड को फॉलो करना है, तो उसको उसका ड्राफ्ट क्रिएट करने के लिए ये बॉडी जो है एग्जीक्यूटिव बॉडी काम कर रही है, उसकी मदद ये टेक्निकल एडवाइजरी कमेटी करेगी। टेक्निकल एडवाइजरी कमेटी के अंदर सात मेंबर हैं, जिनके चेयरमैन हम लोग को देखने को मिल रहे हैं आर नारायण स्वामी, आर नारायण स्वामी इनके चेयरमैन हम लोग को देखने को मिल रहे हैं। थोड़ी सी बात करें नेशनल फाइनेंशियल रिपोर्टिंग अथॉरिटी के बारे में, तो ये क्या कर रही है गाइस? तो ये बेसिकली क्रिएट कर रही है वेरीफाइड और एक्यूरेट डेटाबेस कंपनीज का, ऐसी कंपनीज का जो वेरीफाइड है और एक्यूरेट डेटाबेस जो है वो बना रही है, तैयार कर रही है, राइट। और जो भी ऑडिटर्स जो कि रेगुलेटरी एम्बिट के अंदर आते हैं, जैसे कि सीए, सीएस, तो इनको इनका भी डेटाबेस ये क्रिएट कर रही है। और इस रिगार्ड में एनएफआरए जो है वो कॉर्पोरेट डेटा मैनेजमेंट डिवीजन जो मिनिस्ट्री ऑफ कॉर्पोरेट अफेयर्स का है उससे जुड़ी हुई है, और तीन रिकॉग्नाइज्ड स्टॉक एक्सचेंज जो हम लोग के अंदर हमें देखने को मिलती है उनसे जुड़ी हुई है हमारी कंट्री के अंदर जो है तीन स्टॉक एक्सचेंज। और कुछ की पॉइंट की बात करें गाइस, तो एनएफआरए बनी थी 2018 में। ये बेसिकली गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के तहत इसको बनाया गया था, इसका गठन किया गया था। कंपनीज एक्ट 2013 के सेक्शन 132 क्लॉज 1 के तहत इसको लाया गया था और ये एक ऑडिट रेगुलेटर है, मतलब कि ये चेक करती है कि हमारी कंट्री के अंदर जो कंपनीज वगैरह है प्रॉपर तरीके से कार्य कर रही हैं कि नहीं कर रही, कंप्लायंस वगैरह प्रॉपर टाइम पे जो है वो फाइल कर रही है कि नहीं कर रही। तो इनकी ऑडिटिंग को रीचेक करने का भी काम होता है, यानी कि कंपनी के अंदर जो भी कार्य चल रहा है उसको ऑडिट भी करने के लिए ये कार्य करती है एनएफआरए। द जो डिसीजन जो था एनएफआरए को बनाने का, ये कब लिया गया? Taken after the role of auditors and the Institute of Chartered Accountants of India came under the scanner of alleged lapse. तो ये तब हुआ जब हमें देखने को मिला कि हमारी कंट्री के अंदर जो चार्टर्ड अकाउंटेंट्स हैं, right, institute of chartered accountant, तो उसमें कुछ घोटाला देखने को मिला, राइट, उसमें कुछ कमियां देखने को मिली कि वो प्रॉपर तरीके से जो कंप्लायंस वगैरह जो फाइल होते हैं कंपनीज के, तो उसको इवेल्युएट नहीं कर रही थी, उसका अकाउंट्स प्रॉपर तरीके से नहीं देख रही थी, उसकी ऑडिटिंग नहीं कर रही थी। तब उस समय ये चीज सामने आई, राइट। काफी सारे स्कैम सामने आए, पंजाब नेशनल बैंक का भी स्कैम इसमें इंक्लूडेड है। तब जाकर फिर एनएफआरए को तैयार किया गया। इसमें हमें देखने को मिलता है एक चेयरपर्सन होते हैं, राइट, तो ये एमिनेंस पर्सन होते हैं, इनके पास एक्सपर्ट नॉलेज होता है अकाउंटेंसी का, ऑडिटिंग का, फाइनेंसिंग का, लॉ का, और इन्हें सेंट्रल गवर्नमेंट अपॉइंट करती है। और इसके अंदर और भी कुछ मेंबर्स होते हैं, बट 15 मेंबर से ज्यादा नहीं होने चाहिए इस बॉडी के अंदर। इसके फंक्शन, इसके कार्य जो होते हैं वो क्या होते हैं और इसकी क्या ड्यूटीज होती हैं, तो ये अकाउंटिंग और ऑडिटिंग पॉलिसीज को रिकमेंड करती है, स्टैंडर्ड्स को बताती है कि क्या स्टैंडर्ड्स कंपनी को अडॉप्ट करना है, राइट, कि जिससे कि सेंट्रल गवर्नमेंट जो है वो अप्रूव कर सके उन कंपनी को, यानी कि वो कंपनी जो कंप्लायंस वगैरह फाइल करती है तो उसको अप्रूव किया जा सके और किस प्रकार की कंप्लायंस आनी चाहिए तो वो उसके बारे में बताती है। मॉनिटर करती है, इन्फोर्स करती है कंप्लायंस को, मैंने जैसा आपको बता रहा था अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स के साथ और ऑडिटिंग स्टैंडर्ड के साथ। क्वालिटी ऑफ सर्विस को देखती है, राइट, और जो भी प्रोफेशंस जो हम लोग को देखने को मिलते हैं, जो एसोसिएटेड होते हैं, जो इंश्योर करते हैं कंप्लायंस को कि कंप्लायंस जो है वो स्टैंडर्ड के साथ ही जो है वो तैयार करके फाइल किया जा रहा है, राइट। और कुछ उपाय भी बताती है कि कैसे क्वालिटी ऑफ सर्विस जो है उसको इंप्रूव किया जा सके। और इवन इसके पावर्स की बात करें गाइस तो देखो इन्वेस्टिगेशन भी कर सकती है ये, कुछ कंपनीज के ऊपर, कुछ बॉडी कॉर्पोरेट्स के ऊपर इन्वेस्टिगेशन कर सकती है। जैसे कि एक तो लिस्टेड कंपनीज जो होती हैं, राइट, जिनकी सिक्योरिटीज वगैरह जो होती है हमारी कंट्री के किसी भी स्टॉक एक्सचेंज में या फिर हमारी कंट्री के बाहर स्टॉक एक्सचेंज में अगर उस वो कंपनी लिस्टेड है, राइट, तो उसकी उस, उसके ऊपर इन्वेस्टिगेशन कार्रवाई कर सकती है तुरंत अगर कुछ घोटाला होता है तो। या, या फिर जो भी कंपनी जो अनलिस्टेड होती है, इसमें मिनिमम एलिजिबिलिटी जो होनी चाहिए कि कम से कम 500 करोड़ रुपए का उसका पेड अप कैपिटल होना चाहिए, कम से कम उसका टर्नओवर 1000 करोड़ रुपए का होना चाहिए। लोन्स आउटस्टैंडिंग जो एग्रीगेट जो होते हैं, डिबेंचर जो होते हैं, डिपॉजिट जो होते हैं, वो कम से कम 500 करोड़ रुपए के होने चाहिए 31 मार्च तक, आ, मतलब पिछले फाइनेंशियल ईयर के, यानी कि पिछले 1 अप्रैल से लेकर 31 मार्च तक अगर ये ये सब कंपनी अगर फॉलो करती है तो इन कंपनी के ऊपर भी इन्वेस्टिगेशन करने की अथॉरिटी इसकी हम लोग को देखने को मिलती है एनएफआरए की।
और इंश्योरेंस कंपनीज होती है, बैंकिंग कंपनीज, कंपनी जो मतलब इलेक्ट्रिसिटी के सप्लाई और जनरेशन से एसोसिएटेड होती हैं। और जब भी, भी कोई प्रोफेशनल का मिसकंडक्ट या किसी प्रकार का मिसकंडक्ट अगर प्रूव हो जाता है कि ये कंपनी ने जो है वो कुछ चीजें जो है जो बोली गई थी कि मतलब फाइल करनी थी, अगर उसने फाइल नहीं करी तो उस कंपनी के ऊपर पेनाल्टी भी ये लगा सकती है। और पेनाल्टी कम से कम एक लाख रुपए की होगी और पांच गुना ज्यादा भी पेनाल्टी बढ़ाई जा सकती है जो भी उसको फीस रिसीव होती है उसके कंपैरिजन में। अगर बात होती है इंडिविजुअल की, तो व्यक्तियों के मामले में, प्रोफेशनल के मामले में कम से कम एक लाख रुपए और पांच गुना ज्यादा, यानी कि जो भी फीस उनकी होगी तो उससे पांच गुना ज्यादा जो है वो फाइन चार्ज किया जा सकता है। और, और अगर हम लोग बात करें फर्म्स की तो कम से कम दस लाख रुपए और दस गुना ज्यादा फीस जो भी रिसीव होती है उससे बढ़ाया जा सकता है, राइट। मतलब यानी कि टेन टाइम ज्यादा पेनाल्टी जो है वो इंपोज की जा सकती है। जैसे ये होता है ना कि आप, जैसे कि फॉर एग्जांपल कि आपको जो है वो जैसे बोल दिया जाता है कि आपको एक अप्रैल से पहले जो है वो अपना फाइल करना है, अपने डॉक्यूमेंट्स फाइल करने हैं और पूरी ये, ये कागज, कागज जो है वो लगेंगे, आपको यहाँ पर बताना है, ठीक है, कि कंपनी ने किस प्रकार से काम किया, क्या ट्रांजेक्शन, क्या बिजनेस रहा कंपनी का, तो पूरी चीज पूरी डिटेलिंग देनी होती है, राइट। तो जब इन्होंने फाइल किया मिनिस्ट्री ऑफ कॉर्पोरेट अफेयर्स की वेबसाइट ने, बट इन्होंने कुछ चीजें जो है वो मेंशन नहीं करी जानबूझकर, राइट, और आखिरी डेट निकल गई। तो अब जो भी फीस जो होगी, यानी कि जो भी फीस, जो भी पेनाल्टी जो लगेगी, उससे पांच गुना ज्यादा या दस गुना ज्यादा भी ये चार्ज कर सकती है अगर किसी प्रकार का मिसकंडक्ट प्रूव होता है तो, राइट। तो ये वाली चीज इसके पास पावर होती है। और इसके अकाउंट्स जो होते हैं वो कंट्रोलर एंड ऑडिटर जनरल, हमारे जो कैग जो है वो मॉनिटर करते हैं। इसका हेडक्वार्टर हम लोग को न्यू दिल्ली में देखने को मिलता है। तो ये टॉपिक था पूरा ओवरऑल जिसके बारे में आपको एक अच्छी जानकारी होनी चाहिए। एंटी फंगल इंजेक्शन का शॉर्टेज आ गया है, बताया जा रहा है कि अब यहां पर भी शॉर्टेज हो गया। मैंने आपको बताया था ना कि अभी एक बहुत खतरनाक बीमारी चल रही है ब्लैक फंगस पोस्ट कोविड के बाद, मेरे ख्याल से कल परसों के लेक्चर में इसको हमने डिस्कस किया था। उसमें लगता है एक इंजेक्शन एम्फोटेरिसिन बी, इस इंजेक्शन का अब शॉर्टेज हो गया है। तो एक्यूट शॉर्टेज हम लोग को एंटी फंगल इंजेक्शन का एम्फोटेरिसिन का देखने को मिल रहा है, और भी दूसरी एंटी फंगल दवाइयों का देखने को मिल रहा है जो कि म्यूको म्यूकोरमाइकोसिस को ट्रीट करने के लिए उपयोग में लिया जाता है। तो उसके बारे में, ब्लैक फंगस डिजीज के बारे में कल ही हमने डिस्कस किया था, राइट। तो ये भी अब पेशेंट के लिए डिफिकल्टी बढ़ाती जा रहा है ये वाली चीज। म्यूको, म्यूकोरमाइकोसिस जो है ये लाइफ थ्रेटनिंग इन्फेक्शन हम लोग को देखने को मिलता है पोस्ट कोविड, और रफली तीस परसेंट जो डायबिटिक पर्सन है उनमें ये दिखाई देता है, यानी कि डायबिटिक पर्सन जो है वो थोड़े ज्यादा रिस्क में होते हैं। एम्फोटेरिसिन बी इंजेक्शन जो है ये सीरियस और potential life threatening fungal infection जो है उसको ट्रीट करने के लिए दिया जाता है। और एंटी फंगल जो है, मतलब मेडिकेशन का इसका जो क्लास होता है उसे एंटी फंगल जो है वो कहा जाता है। ये बेसिकली जो फंगाई वगैरह जो होते हैं, स्लो स्लो ग्रोथ जो हम लोग को फंगाई की देखने को मिलती है, तो उसके कारण ये इन्फेक्शन हो जाता है और टिपिकली इंजेक्शन के थ्रू ये दिया जाता है। और ये जो इंजेक्शन है ये 1958 से मेडिकल यूज के लिए अलाउ कर दिया गया था। वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन की लिस्ट ऑफ एसेंशियल मेडिसिन में ये इंजेक्शन शामिल है और इसकी कमी अभी इंडिया में बताई जा रही है।
अब थोड़ी सी चर्चा कर लेते हैं Sinopharm COVID nineteen vaccine for emergency use के बारे में। तो ये भी एक वैक्सीन हम लोग को देखने को मिल रही है। डब्ल्यू एच ओ ने अप्रूवल दे दिया है सिनोफार्म कोविड नाइन्टीन वैक्सीन को इमरजेंसी यूज के लिए। पहली चाइनीज वैक्सीन है जिसको डब्ल्यू एच ओ की ग्रीन लाइट मिल गई है। तो सिनोफार्म जो है वो चाइना की वैक्सीन बताई जा रही है। इसके भी दो डोजेज हैं, दो डोजेज में ये वैक्सीन जो है वो दी जाती है, जो कि ऑलरेडी काफी सारी हमारी मतलब पूरे दुनिया भर में कंट्रीज दो डोजेज में वैक्सीन दे रही हैं। डब्ल्यू एच ओ जो है उसने ऑलरेडी इमरजेंसी यूज के लिए लिस्ट किया हुआ था कुछ वैक्सीन को, जैसे कि P Pfizer, BioNTech, Moderna, Johnson and Johnson, AstraZeneca, right. तो ये ऑलरेडी इंडिया के अंदर और साउथ कोरिया के अंदर जो है वो प्रोड्यूस हो रही हैं, राइट। तो ये सब वैक्सीन इमरजेंसी यूज के लिए। और ये वैक्सीन जो है वो कैसे काम करती है, तो सीनोफार्म वैक्सीन जो है ये एक इनएक्टिवेटेड कोरोना वायरस वैक्सीन है। मैंने आपको बताया था कि वैक्सीन के अंदर क्या होता है, कोरोना वायरस ही होता है जो कि इनएक्टिवेटेड फॉर्म में होता है। क्योंकि वैक्सीन का काम क्या होता है कि हमारी बॉडी को, स्पेशली हमारे इम्यून सिस्टम को सिखाना, ट्रेन करना कि इस वायरस से, जैसे कि कम क्वांटिटी में वायरस, इनएक्टिवेटेड वायरस बॉडी में डाल दिया जाता है, जिससे कि हमारा इम्यून सिस्टम एक्टिव हो जाए, एंटीबॉडीज बन जाए और एंटीबॉडीज उस पर अटैक कर दें, राइट, वायरस के ऊपर, और सक्सेसफुली जो है वो अटैक करके उस वायरस को मार दें। फिर जैसे कि बाद में एक्चुअल में ओरिजिनल में जो वायरस जब आता है बॉडी के अंदर, तो हमारी बॉडी ऑलरेडी ट्रेंड होती है वैक्सीन के थ्रू वायरस को मारने में, मारने के लिए, और एंटीबॉडीज हमारी डेवलप रहती हैं। तो क्या होता है, तो ओरिजिनल वायरस को निपटाने में जो है वो सफलतापूर्वक काम करती है फिर हमारी, हमारा इम्यून सिस्टम। तो जैसे कि कोवैक्सीन जो है, जैसे भारत बायोटेक इंडिया BBIL के द्वारा नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ वायरोलॉजी के कोलैबोरेशन के थ्रू बनाया गया था, तो इसमें भी इनएक्टिवेटेड कोरोना वायरस वैक्सीन हम लोग को देखने को मिलती है। इनएक्टिवेटेड वैक्सीन जो है ये डिजीज कैरिंग वायरस लेकर जाती है, मतलब कि जो वायरस जो होती है जो डिजीज फैलाती है तो उसी को ही वैक्सीन के फॉर्म में बॉडी के अंदर लेकर जाती है, right. And kill it using heat, मतलब उस पर्टिकुलर वायरस को मार दिया जाता है हीट, एक्सट्रीम हीट में उस वायरस को रखकर केमिकल रेडिएशन के थ्रू मार दिया जाता है, राइट। तो और फिर उसके बाद उसको वैक्सीन में डालकर लोगों को दिया जाता है। फिर डब्ल्यू एच ओ ने नोट ये किया है कि ये जो वैक्सीन होती है इस प्रकार की, इस प्रकार की जो वैक्सीन हम लोग को देखने को मिलती है, उनको बहुत लंबा समय लगता है बनने में, अधिक समय जो है वो लगता है बनने में, राइट। और दो या तीन डोजेस की आवश्यकता होती है, यानी कि पूरी तरह से बॉडी में ये वैक्सीन काम कर सके, इसलिए इन्हें दो या तीन डोजेस में दिया जाता है, राइट। और फ्लू और पोलियो वैक्सीन जो होती है उसी अप्रोच की हम लोग को देखने को मिलती है, राइट। फ्लू और पोलियो के जो टीके होते हैं इसी दृष्टिकोण का भी उपयोग करते हैं, यानी कि सेम प्रोसेस का उपयोग करते हैं। Out of major vaccine being used in the world, जो मेजर वैक्सीन जो आज की डेट में दुनिया भर में यूज की जा रही हैं, सिनोफार्म कोवैक्सीन और सीनोवैक, ये भी चाइना डेवलप करती है। तो ये ओनली ऐसी वैक्सीन है जिसके अंदर इनएक्टिवेटेड वायरस है, राइट। सिर्फ यही वैक्सीन है जो एक्चुअल में वायरस रखा हुआ है इन्होंने, बट उस वायरस को हीट करके या केमिकल्स के थ्रू या रेडिएशन के थ्रू मार कर इनएक्टिवेट करके बॉडी में ट्रांसफर किया जा रहा है। दूसरी वैक्सीन जो है वो पी फिजर बायो एनटेक और मॉडर्ना और एमआरएनए वैक्सीन हम लोग को देखने को मिलती है। ऑक्सफोर्ड, एस्ट्राजेनेका, स्पुतनिक और जॉनसन एंड जॉनसन की सिंगल डोज वैक्सीन भी हम लोग को देखने को मिलती है, जो कि वायरल वेक्टर का उपयोग करती है, राइट। तो ये वाली चीज है। तो ये था ओवरऑल टॉपिक जिसका एक आपको आइडिया होना चाहिए। चाइना की ये वैक्सीन है, डब्ल्यू एच ओ ने अप्रूव कर दिया, इसका नाम थोड़ा सा याद रखना, ठीक है। पेपर टू से रिलेटेड सिर्फ इतने ही टॉपिक्स थे। Now we will move on to paper three. Paper three के टॉपिक्स को कवर करेंगे। नेशनल टेक्नोलॉजी डे की बात करते हैं। नेशनल टेक्नोलॉजी डे 11 मई को इंडिया में मनाया जाता है। पहली बार यह दिवस 1999 में मनाया गया था। इसका उद्देश्य, इसका एम ये है कि भारतीय वैज्ञानिकों और इंजीनियरों की वैज्ञानिक और तकनीकी उपलब्धियों का स्मरण करना, साइंटिफिक और टेक्नोलॉजिकल अचीवमेंट जो इंडियन साइंटिस्ट और इंजीनियर्स के हैं उनको याद करना। तो इसका मेन मकसद नेशनल टेक्नोलॉजी डे का यही है। थीम इस साल की है science and technology for sustainable future, सतत भविष्य हेतु विज्ञान और प्रौद्योगिकी, राइट। तो इसका विदेश, अ, विषय, अ, विषय हम लोग को देखने को मिलता है, राइट। इसका महत्व क्या है, तो इस दिन मई 1998 में भारत ने पोखरण में परमाणु ब-, बमों का सफलतापूर्वक परीक्षण किया था। तो पोखरण आपने मूवी भी देखी होगी जॉन अब्राहम की, अगर कभी देखी हो तो, तो सक्सेसफुली जो है वो हम लोगों ने टेस्ट किया था न्यूक्लियर बॉम्ब को इंडिया में। भारत ने पोखरण 2 नामक ऑपरेशन में अपनी शक्ति वन परमाणु मिसाइल का सफलतापूर्वक परीक्षण किया था। तो ये वाली चीज भी आपको ध्यान में रखनी है। इंडिया ने सक्सेसफुली टेस्ट फायर किया था शक्ति वन न्यूक्लियर मिसाइल को एक ऑपरेशन में जिसका नाम था पोखरण 2, राइट, जिसे ऑपरेशन शक्ति के रूप में भी को-, नाम दिया गया था, यानी कि इसका कोड नेम जो था वो ऑपरेशन शक्ति था। इसी दिन भारत ने त्रिशूल मिसाइल, सतह से हवा में मार करने वाली मिसाइल है Trishul missile, surface to air short range missile हमें देखने को मिलती है, इसको भी सक्सेसफुली टेस्ट किया था। और पहले स्वदेश निर्मित विमान हंस 3 का भी परीक्षण किया था। तो हंस 3 जो पहला इंडिजीनियस एयरक्राफ्ट था हमारा, तो ये सब नाम याद रखना, त्रिशूल मिसाइल, हंस 3, शक्ति, राइट। तो ये शक्ति 1 न्यूक्लियर मिसाइल, तो ये सब चीजें आपको थोड़ी सी ध्यान में रखनी है, ठीक है। तो ये इसी दिन किया था हमने मई 11 में इन्हीं सब चीजों की टेस्टिंग। अब देखिए गाइस, नीति आयोग की एक रिपोर्ट है डिजिटली इंक्लूसिव भारत के लिए, डिजिटल रूप से समावेशी भारत के लिए नीति आयोग की रिपोर्ट हम लोग को देखने को मिल रही है, इस पर चर्चा करेंगे। नीति आयोग और मास्टर कार्ड ने एक रिपोर्ट जारी करी है जिसका टाइटल है connected commerce creating a road map for a digital inclusive Bharat, right. तो ये इस नाम से एक रिपोर्ट जारी हुई है और ये रिपोर्ट भारत में डिजिटल वित्तीय समावेशन, डिजिटल फाइनेंशियल इंक्लूजन की राह में आने वाली जो चुनौतियां हैं, जो चैलेंजेस हैं, जो डिजिटल फाइनेंशियल इंक्लूजन को एक्सेलरेट करने के लिए देखने को मिल रहे हैं, उस पर यह रिपोर्ट बात करती है, उसको आइडेंटिफाई करती है, उसकी पहचान करती है। और साथ ही 1.3 बिलियन सिटीजन्स जो हैं, 1.3 अरब नागरिक जो हैं, उन तक डिजिटल सेवाओं को सुलभ बनाने के लिए, यानी कि उन तक एक्सेस हो मिल सके डिजिटल सर्विसेज का, उस पर अपनी रिकमेंडेशन जो है वो प्रोवाइड करती है ये रिपोर्ट। तो दो चीजों पर ये रिपोर्ट फोकस कर रही है, एक आइडेंटिफाई करने पर काम कर रही है डिजिटल फाइनेंशियल इंक्लूजन को एक्सेलरेट करने के ऊपर। ये डिजिटल फाइनेंशियल इंक्लूजन होता क्या है, तो आसान भाषा में जो लोग डिजिटल सर्विसेज का उपयोग नहीं कर पा रहे, कौन सी digital services, financial digital services, किस वजह से, क्योंकि उनको आ, आ नहीं रही है, उन तक इंटरनेट की पहुंच नहीं है, ना उन तक डिजिटल लिटरेसी है, राइट, यानी कि उसके बारे में उनको जानकारी नहीं है ज्यादा, उनको चलाना नहीं आता, राइट, फाइनेंशियल सर्विसेज को यूज नहीं करना आता उनको, डिजिटल फाइनेंशियल सर्विसेज को, जैसे कि मोबाइल बैंकिंग हो गई, तो उन तक <clears throat> ये सर्विसेज जो है वो पहुंचाना, राइट, ऐसे लोगों तक सर्विसेज पहुंचाना और साथ ही साथ रिकमेंडेशन देना कि किस प्रकार से और इसका विस्तार किया जा सकता है, यानी कि 1.3 बिलियन सिटीजन्स तक कैसे एक्सेसिबल बनाया जा सकता है इस डिजिटल फाइनेंशियल सर्विसेज को। तो ये है क्या डिजिटल फाइनेंशियल इंक्लूजन, जो जैसा मैंने आपको बताया। तो digital financial inclusion can be defined broadly as digital access to and use of formal financial services by excluded and underserved population. तो जो एक्सक्लूडेड और अंडरसर्व्ड पॉपुलेशन है, राइट, तो उन तक जिन तक फॉर्मल फाइनेंशियल सर्विसेज की पहुंच नहीं है, जो यूज नहीं कर पा रहे फाइनेंशियल सर्विसेज को, फाइनेंशियल डिजिटल सर्विसेज को, तो उन तक जो है वो ऐसी सर्विसेज पहुंचाना। इसमें दो चीजों पर अगेन ध्यान रखना है कि सर्विसेज जब पहुंचाई जाए तो उसकी कीमत जो है वो उतनी ज्यादा नहीं होनी चाहिए कि कस्टमर अफोर्ड ना कर सके, तो कीमत को भी उसको ध्यान में रखना है। और दूसरी बात, प्रोवाइडर्स के लिए भी सस्टेनेबल होनी चाहिए, यानी कि जो ये सर्विसेज प्रोवाइड करा रहे हैं सर्विस प्रोवाइडर जो हैं उन तक भी इतनी, यानी कि इतना पैसा पहुंचना चाहिए जिससे कि वो सर्वाइव कर सके, राइट। तो इस पर मेनली ये फोकस करती है। तो डिजिटल फाइनेंशियल इंक्लूजन पर क्या चुनौतियां हैं इसको आपको समझना जरूरी है, क्या चैलेंजेस हैं इसको आपको समझना जरूरी है। तो सबसे पहला चैलेंज है डिमांड साइड गैप, यानी कि जो डिमांड करते हैं, मतलब कि जो कंज्यूमर है जिनको ये सर्विसेज चाहिए, तो उन पर एक बड़ा गैप हम लोग को देखने को मिलता है, यानी कि वो खुद ही जो है वो दूर चले जाते हैं सर्विस लेने के बाद। अब वो क्या कैसे, तो उस चीज को समझो आप। तो बहुत सारे प्रयास किए गए डिजिटल फाइनेंशियल इंक्लूजन के लिए, राइट, काफी सारे प्रयास किए गए और सप्लाई की तरफ से बहुत सक्सेस भी मिली, यानी कि सर्विस प्रोवाइडर्स हैं वो बहुत बेहतरीन सर्विस प्रोवाइड करा रहे हैं, राइट। जैसे कि अगर एग्जांपल के तौर पर ई गवर्नेंस की बात करें, जैम ट्रिनिटी की बात करें, इसके बारे में आगे चल के चर्चा करेंगे, जनधन आधार मोबाइल ट्रिनिटी जो है, गुड्स एंड सर्विसेज की टैक्स करें, डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर स्कीम्स की अगर बात करें तो इसमें बहुत सक्सेस मिला, यानी कि अच्छी तरीके से बेनिफिशियरीज जो है, यानी कि बहुत ज्यादा लोगों तक इसका लाभ पहुंचाया गया, जैसे जनधन अकाउंट्स ओपन करवाए गए, राइट। बट प्रॉब्लम क्या आई कि लास्ट माइल पर, यानी कि कस्टमर की तरफ से प्रॉब्लम आई। अंत में क्या हुआ, जो अकाउंट होल्डर्स हैं जिनका अकाउंट खुलवाया, वो क्या करते थे, जैसे ही उनके पास पैसा आता था उस पैसे को वो निकाल लेते थे, कैश में विड्रॉ कर लेते थे। डिजिटल फाइनेंशियल इंक्लूजन का मेन मकसद यह है कि लोग जो है वो बैंक में अपना पैसा रखें और ऑनलाइन बैंकिंग के थ्रू, इंटरनेट बैंकिंग के थ्रू उसका उपयोग करें ज्यादा से ज्यादा। बट लोग क्या कर रहे हैं, जैसे ही उनके पास जो है वो उनके अकाउंट में पैसा आता है वो कैश में निकाल लेते हैं, कन्वर्ट करते हैं, एटीएम से कैश में निकाल लेते हैं। तो जो मेन पर्पस है डिजिटल फाइनेंशियल इंक्लूजन का वो हुआ ही नहीं। लोगों को ऐड तो किया, लोगों को सर्विस में यानी कि जोड़ा, डिजिटली जोड़ने की कोशिश करी, बट लोग जो है वो निकल गए, लास्ट माइल जो है वो छूट गई, राइट, वो जुड़े नहीं। तो ये वाली चीज हम लोग को देखने को मिली, तो ये एक बड़ा चैलेंज है। अनसक्सेसफुल एग्री टैक्स, एग्रीकल्चर और एग्रीकल्चर से जुड़े जो सेक्टर्स हैं, जो कि लार्ज सेक्शन को, हमारे इंडियन पॉपुलेशन के लार्ज सेक्शन को लाइवलीहुड प्रोवाइड कराते हैं, एक बड़े हिस्से को आजीविका प्रदान करते हैं। और कुछ सालों में एग्रीकल्चर का जो कंट्रीब्यूशन है नेशनल जीडीपी पर, वो भी डिक्लाइन हुआ। 34% 1983 और 84 में देखने को मिलता था, जो कि 2018 और 19 में केवल 16% रह गया। तो एग्रीकल्चर का जो कंट्रीब्यूशन है जीडीपी में, उसमें भी गिरावट रिकॉर्ड की गई। और काफी सारी एग्रीकल्चर टेक्नोलॉजीज हैं वो सक्सेसफुली डिजिटाइज नहीं कर पाई फाइनेंशियल ट्रांजैक्शंस को फार्मर्स के लिए, यानी कि फार्मर जो है उन तक आसान सर्विसेज जो है वो नहीं पहुंच पाई, राइट, जिससे कि किसान आसानी से उन सर्विसेज का उपयोग कर सकें और formal credit low rate of interest पे अवेल कर सकें, राइट, यानी कि उनको लोन जो है वो लो रेट ऑफ इंटरेस्ट पे मिल सके, राइट। तो उस चीज पर भी जो है वो काम नहीं हो पाया। और micro small and medium enterprises तक भी फॉर्मल फाइनेंस का एक्सेस नहीं पहुंच पाया। तो micro small and medium enterprises जो हैं वो की ग्रोथ ड्राइवर के तौर पर काम करते हैं इंडियन इकोनॉमी के। क्यों ऐसा क्यों? क्योंकि micro small and medium enterprises पर हम लोग को देखने को मिलता है कि काफी ज्यादा, काफी ज्यादा पॉपुलेशन इन्वॉल्व है, राइट, काफी ज्यादा वर्कफोर्स इसमें इन्वॉल्व है। और 2020 की रिपोर्ट के अकॉर्डिंग इस कैटेगरी के अंदर लगभग 110 मिलियन लोग एम्प्लॉयड हैं और जो कि 40% से ज्यादा इंडिया के नॉन फार्म वर्कफोर्स का कंट्रीब्यूशन है, यानी कि जो नॉन फार्म वर्कफोर्स है, गैर कृषि कार्यबल है, यानी कि जो एग्रीकल्चर सेक्टर से बाहर के जो लोग हैं, बाहर के जो कार्य होते हैं, उसका 40% से भी ज्यादा लोग इसमें काम करते हैं, राइट। तो ये वाली बात यहां पर बताई जा रही है, यानी कि लगभग 110 मिलियन लोग इससे जुड़े हुए हैं micro small and medium enterprises से। अब प्रॉपर डॉक्यूमेंटेशन की कमी के कारण, राइट, बैंकेबल कोलेक्टर, कोलेटरल के कारण, क्योंकि बैंक्स अगर लोन ऑफर करेगी तो उनको तो चाहिए कोलेटरल्स, मतलब कि गिरवी रखने के लिए कुछ एसेट प्रॉपर्टी चाहिए। क्रेडिट हिस्ट्री की कमी के कारण, क्योंकि micro small and medium enterprises की जो लोग हैं उनके पास कोई क्रेडिट हिस्ट्री नहीं होती, क्योंकि बैंक जब भी, भी किसी को लोन देती है पहले पूछती है कि भैया आपकी क्रेडिट हिस्ट्री कैसी है। वो चेक करते हैं कि आपने अगर कोई पहले लोन लिया है तो क्या उसको आपने टाइम पर चुकाया है कि नहीं चुकाया, तो ऐसे प्रॉपर डॉक्यूमेंटेशन उनके पास नहीं है। तो रिपीट फिर से करता हूं, इनके पास प्रॉपर दस्तावेज नहीं है, इनके पास मतलब बैंक पर गिरवी रखने के लिए कोई एसेट नहीं है, ना इनके पास क्रेडिट हिस्ट्री है, राइट। तो ये सब चीजें उन्हें फोर्स करती है कि वो इनफॉर्मल क्रेडिट लेते हैं हाई रेट ऑफ इंटरेस्ट में, राइट, जो कि फॉर्मल, अ, लेंडर से डबल होता है। मतलब कि जो, जो बैंक की अगर हम लोग बात करें तो बैंक मान के चलता हूं मैं कि आठ परसेंट, आठ परसेंट तो बहुत कम हो गया, जैसे 12% पे बैंक जो है वो 12% पर लोन ऑफर कर रही है, राइट। बट अगर बैंक के बाहर अगर किसी से लोन लिया जाता है, जैसे कि होता है ना काफी सारे लोग इस प्रकार के धंधे में इन्वॉल्व रहते हैं, राइट, मतलब कि इस प्रकार के लोन ऑफर करते हैं काफी सारे लोग, तो इनफॉर्मल लोन्स वगैरह जो होते हैं तो बीस बीस परसेंट तीस तीस परसेंट के लोन जो रेट ऑफ इंटरेस्ट पर लोन देते हैं, राइट। तो वो उसके लिए, इन लोग के लिए micro small and medium enterprises से जुड़े लोगों के लिए बर्डन के तौर पर हो जाता है। अब ट्रस्ट और सिक्योरिटी डिजिटल कॉमर्स में काफी कम है। आपको पता है लोग जो है, लोगों के लोग डरते भी हैं, और वो मतलब जो पढ़े लिखे नहीं है वो भी, और जो पढ़े लिखे हैं वो भी डरते हैं, क्योंकि आज की डेट में हैकिंग वगैरह इतनी ज्यादा हो रही है, एक क्लिक करने पर लोगों के अकाउंट से पैसा निकल जा रहा है, लोगों को प्रॉपर जानकारी भी नहीं है कि बैंकिंग सिस्टम को कैसे हैंडल करना है। और सबसे बड़ी चीज तो हैकिंग, लोग मतलब इवन मैं भी मैं भी जो है वो कहीं पर भी अपना, जैसे कि अपने अपने जिस जिस डिवाइस पर मैं अपने पूरे बैंकिंग को हैंडल करता हूं, उस डिवाइस को मैंने कभी भी किसी और दूसरे के इंटरनेट से कभी कनेक्ट ही नहीं किया, ना मैंने उस डिवाइस के अंदर कोई एप्लीकेशन वगैरह इंस्टॉल करी, मैंने उसको एक अलग ही रख के रखा हुआ है कि इस पर जो है वो मैं अपने सिर्फ बैंकिंग मतलब जो भी चीज़ है मेरी बैंकिंग ट्रांजेक्शन वगैरह है उसको हैंडल करूंगा, राइट। क्यों? क्योंकि डर है ना यार कि कौन सी एप्लीकेशन कब आ जाए या कब कौन सी एप्लीकेशन हैक हो जाए और वो डेटा लीक कर ले और कंट्रोल कर ले मोबाइल के ऊपर, तो उसके पर भी एक बड़ी चिंता है, डर है, क्योंकि ऐसे केसेस हो चुके हैं मेरे खुद कलीग्स के साथ, फ्रेंड्स वगैरह के साथ ऐसे केस हुए हैं, उनके अकाउंट से पैसे जो है वो निकल गए और उन्होंने बल्कि कहीं पर यूज भी नहीं किया था ऐसा कुछ चीज़ें, ना किसी पर क्लिक किया था, ऑटोमेटिकली इस प्रकार का ट्रांजेक्शन हुआ। तो ये सब चीजें हैं, सिक्योरिटी का खतरा है, ट्रस्ट का खतरा है, राइट। तो डिजिटल ट्रांजेक्शन जो होते हैं, और इवन कई बार ऐसा भी होता है आपके अकाउंट से पैसे कट गए, सामने वाले के अकाउंट पे नहीं गए, अब आप परेशान हो रहे हो, तो फिर आप सोचते हो कि अरे छोड़ो यार, इससे अच्छा तो कैश ही दे दें। मेरे तो बहुत दोस्त हैं, उन्होंने छोड़ दिया, पढ़े लिखे लोग हैं, अच्छे खासे लोग हैं, अच्छी खासी पोजीशन पर है, वो नहीं करते डिजिटल ट्रांजेक्शन, बोलते हैं कि भैया कैश अच्छा है, कैश में एटलीस्ट दे दो तो ठीक रहेगा, नहीं तो डिजिटल ट्रांजेक्शन बदला कि आपने यहाँ से किया, आपके अकाउंट से तो कट गए, सामने वाले पे, पे पहुंचे नहीं, फिर आप खड़े हो गए कस्टमर केयर पे कॉल कर रहे हो, दुनिया जहाँ की चीजें कर रहे हो, है कि नहीं? तो ये वाली एक कहानी हो जाती है, दिक्कत वाली बात आ जाती है, तो इसलिए लोगों को थोड़ा सा डर लगता है, रिस्क लगता है, राइट। <clears throat> तो सिक्योरिटी को लेकर रिस्क बढ़ा हुआ है कंज्यूमर्स के बीच में और इवन बिजनेसेस के बीच में, बिजनेस को भी रिस्क होता है, <clears throat> राइट। जैसे बड़ा अमाउंट है, कहीं पे किसी को ट्रांजेक्ट करना है, अब पैसे कट गए और सामने वाले पे पहुंचे नहीं, तो सामने वाले को दो मिनट के लिए तो हार्ट अटैक आ जाता है कि भाई क्या हो गया यार ये। अगर मान के चलो बड़ा बड़ी डील है अच्छी खासी अमाउंट की, राइट, जैसे कि जैसे किसी छोटे बिजनेसमैन के लिए पचास हजार एक लाख की डील भी बड़ी होती है, राइट। तो वो उसने ट्रांसफर करी है, पहुंची नहीं सामने वाले पे, बोल रहा है भाई मेरे पास तो पहुंची नहीं है। कस्टमर केयर पे कॉल किया, साहब तीन दिन का वेट कर लो फिर हम बताते हैं आपको, यानी कि आपके पास आ जाएगा, रिटर्न आएगा। आप तीन दिन का वेट किया बंदे ने, उसके बाद नहीं आया, फिर गड़बड़ हो जाएगी ना सामने वाले के लिए। तो ये वाली चीज़ है ऐसी। मेरे एक पहचान के हैं, मतलब मेरी कज़न है, तो उन्होंने मतलब वो बेसिकली जो है ना किर्गिस्तान, तो वहाँ पर वो पढ़ती हैं, तो उन्होंने अपने ऑनलाइन इंटरनेट बैंकिंग के थ्रू जो है वो पैसे ट्रांसफ़र किए थे। पैसे तो चले गए, बट वहाँ से जो है वो मतलब जिस अथॉरिटी को पैसे भेजे थे तो उन्होंने बोला कि उनके पास पहुंचे नहीं है। तो वो अभी उस बात को करीब आठ महीने हो गए और बड़ा अमाउंट था, अच्छा खासा अमाउंट था, वो इंस्टीट्यूशन की फीस थी, तो उसमें उनके पैसे कट गए और वहाँ तक पहुंचे नहीं। अब क्या बोले, इंस्टीट्यूशन ही मना कर रहा है कि वहाँ तक पहुंचे नहीं। बैंक से कॉल किया तो बैंक ने भी बोला कि यहाँ से तो हम लोगों ने ट्रांजेक्ट कर दिया है, राइट। तो ये ऐसे घोटाले भी हो रहे हैं, इस प्रकार की चीज़ें भी हम लोग को देखने को मिल रही हैं। अब इसके अलावा मेडिकी की एक रिपोर्ट हम लोग को देखने को मिली थी जून 2020 में, उसका कहना था कि चालीस हजार साइबर अटैक्स जो हम लोग को देखने को मिले, उस जो कि आईटी इंफ्रास्ट्रक्चर को जिसने टारगेट किया था, जो कि बैंकिंग सेक्टर के थे। चालीस हजार से ज्यादा साइबर अटैक क्या होते हैं सोचो आप, राइट। एक इंसान की जमा पूंजी जितनी भी है पूरी खाली कर देते हैं ये हैकर्स वगैरह, क्योंकि ये सोचते हैं कि जो है वो फ्रॉड के जरिए जो है मेहनत करना चाहते नहीं है लोग, फ्रॉड के जरिए कमाना चाहते हैं, हराम की कमाई कमाना चाहते हैं। अब क्या बोले, मुझे तो बड़ा दिमाग खराब होता है यार ये सब चीज़ें जब मैं देखता हूँ कि ऐसे फ्रॉड्स जो हैं, और आज की डेट में तो वैसे भी यार लॉकडाउन के चलते काम धंधा लोगों का बंद है, राइट, तो उसमें भी बहुत ज़्यादा क्राइम के केसेस भी बहुत ज़्यादा जो है वो बढ़ रहे हैं। अभी मेरे एक और परिचित हैं जिनके शॉप में अभी चोरी हो गई, हालांकि पकड़ा गया वो, क्योंकि वो मतलब अच्छी खासी पार्टी थे, यानी कि पॉलिटिशियन थे वो, तो उनकी जो शॉप थी उसमें चोरी हुई थी तो उनने तुरंत पकड़वा दिया। बाकी जो कोई दूसरा आदमी है वो तो बेचारा परेशानी हो जाए, ढूंढता रह जाए। डिजिटली एक्सेसिबल ट्रांजिट सिस्टम की अगर हम लोग बात करें गाइस, तो ये कुछ नहीं है, आसान भाषा में जैसे कि ट्रांजिट का मतलब मूवमेंट, ट्रांसपोर्ट करने वाला सिस्टम। तो अब कहीं पर भी ट्रांसपोर्ट करते हैं तो उसके लिए क्या चाहिए होता है, पैसे देने पड़ते हैं ट्रांसपोर्टेशन वगैरह के लिए, राइट। तो महामारी की शुरुआत के साथ ही हमारी कंट्री में आवश्यकता बढ़ गई कि डिजिटली ट्रांजिट सिस्टम्स होने चाहिए जो कि कॉन्टैक्टलेस पेमेंट जो है वो रिसीव कर सकें। मतलब कि होते हैं ना कुछ कार्ड्स वगैरह ऐसे होते हैं, राइट, जैसे ट्रांसपोर्ट वगैरह में उपयोग में लिए जाते हैं, जैसे दिल्ली मेट्रो कार्ड हम लोग ने देखा था, जैसे दिल्ली मेट्रो कार्ड होते हैं, और भी और भी काफ़ी सारे ऐसे कार्ड्स हैं जो आप हर प्रकार के, अ, मतलब जैसे कि घूमने के लिए जो है वो यूज़ कर सकते हो, ट्रांसपोर्टेशन सर्विसेज में उपयोग कर सकते हो। तो ये वाली चीज़ यहाँ पर बताई जा रही है। पूरे दुनिया भर में जो ट्रेंड है वो इस प्रकार के ओपन लूप ट्रांजिट सिस्टम का, जिसमें हमें देखने को मिलता है पेमेंट सोल्यूशन भी प्रोवाइड किया जाता है, अलाउ करता है ये ट्रैवलर को कि traveller different mode of transport जैसे कि मेट्रो हो गया, रेलवेज हो गया, रोडवेज हो गया, इसको चूज कर सकते हैं एक सिंगल कनेक्टेड पेमेंट नेटवर्क के साथ। तो ये वाली चीज हम लोग को देखने को मिली कि ट्रांसपोर्टेशन के लिए एक सिंगल कार्ड का उपयोग कर सकते हैं। अब इस रिपोर्ट ने क्या रिकमेंडेशन दिए मार्केट प्लेयर्स के लिए, यानी कि जो, अ, हम लोग को बाजार से संबंधित जो लोग हम लोग को देखने को मिलते हैं उनके लिए it is critical to address gap on demand side by creating user friendly digital product. तो ये क्या कर सकते हैं, मार्केट में जो मौजूद लोग हैं वो यूजर फ्रेंडली डिजिटल प्रोडक्ट्स जो है वो बना सकते हैं, user friendly digital services provide कर सकते हैं और इंकरेज कर सकते हैं कि लोग बाग जो है वो कैश से डिजिटल में चले जाएं। जैसे कि कुछ स्कीम्स वगैरह, कुछ डिस्काउंट वगैरह कि आप जो है वो कैश देंगे तो आपको इतना अमाउंट लगेगा, आप डिजिटली पेमेंट करेंगे तो आपको डिस्काउंट मिल जाएगा दस परसेंट का, एक्स वाई जी जो भी, राइट। जो भी मार्केट प्लेयर्स हैं वो इस प्रकार की स्कीम का उपयोग कर सकते हैं, राइट। ये रिकमेंडेशन दिया कि जिससे कि लोग जो है वो डिजिटल में स्विच हों। फास्टैग की बात करें तो फास्टैग इसका एक सफल उदाहरण हम लोग को देखने को मिलता है, राइट। गैर बैंकिंग वित्तीय कंपनी जो है, नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल कंपनीज और जो बैंक्स हैं उनको बढ़ावा देने के लिए भुगतान संबंधी बुनियादी ढांचे को मजबूत करना है, कि स्ट्रेंथन करना है पेमेंट इंफ्रास्ट्रक्चर को, जिससे कि जो नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल कंपनीज और बैंक्स जो हैं वो बेसिकली प्रमोट कर सकें इस प्रकार के डिजिटल इंफ्रास्ट्रक्चर को। तो वो बनाएंगे, जब बनाएंगे उनके पास पूरी सर्विसेज अवेलेबल होगी डिजिटली, तो वो उसको एक्सपेंड कर सकेंगे, बढ़ा सकेंगे, लोगों तक पहुंचा सकेंगे।
राइट। और इसके अलावा MSME micro small and medium enterprises के विकास के अवसरों को बढ़ाने के लिए पंजीकरण और अनुपालन प्रक्रियाओं का डिजिटी डिजिटलीकरण करना तथा ऋण स्रोतों में विविधता लाना, तो डिजिटाइज करना रजिस्ट्रेशन को और पूरी जो कंप्लायंस प्रोसेस हम लोग को देखने को मिलती है डाइवर्सिफाइंग क्रेडिट सोर्सेज की, राइट, यानी कि अलग-अलग क्रेडिट के लोन लेने के जो सोर्सेज होते हैं अलग-अलग प्रकार के, तो वो जो है वो micro small and medium enterprises जो है उनके लिए अपॉर्चुनिटीज ओपन करना। जैसे आज की डेट में आप देखो, जैसे कि मैं एग्जांपल लेता हूँ कुछ कंपनी का, जैसे बजाज फिनसर्व हो गई, बजाज फाइनेंस वाली जो कंपनी हम लोग को देखने को मिलती है, और होम क्रेडिट वाली जो ऐसी कंपनी हम लोग को देखने को मिलती है जिसके थ्रू जो है वो लोग मोबाइल वगैरह खरीदते हैं, तो वो लोन पर मोबाइल खरीद सकते हैं, किश्तों में मोबाइल खरीद सकते हैं, राइट। तो उसके लिए उनको कुछ एज सच कोई डॉक्यूमेंटेशन जो है वो नहीं देना पड़ता, राइट। बट वो थोड़ा सा चेक करते हैं वो लोग कि उनकी क्रेडिट हिस्ट्री जानने की कोशिश करते हैं। अगर न्यू कस्टमर है तो उसको भी आसानी से मान के चलो पच्चीस हज़ार बीस हज़ार का तो लोन आराम से मिल ही जाता है, अगर उसके, उसके पास पिछले तीन महीने की पासबुक वगैरह है, रिकॉर्ड्स है, थोड़ा सा बैंक, बैंक में अकाउंट है, तो उसको आराम से मिल जाता है, राइट। तो ऐसी कुछ अपॉर्चुनिटी एमएसएमई के लिए भी ओपन अप करनी चाहिए। Building information sharing system, information sharing system जो है वो क्रिएट करना चाहिए, जिससे कि मतलब फ्रॉड रिपोजिटरी जो है वो तैयार की जा सके, यानी कि रिपोजिटरी का मतलब रिकॉर्ड, तो एक लिस्ट तैयार की जा सके जितने भी फ्रॉड इवेंट्स हो रहे हैं, जितने भी ट्रांजेक्शन हो रहे हैं, जो तौर तरीका है फ्रॉड्स वगैरह का, तो वो रिकॉर्ड किया जा सके और उसको कनेक्ट किया जा सके आपस में एक बड़े बड़े इंस्टीट्यूशन के साथ, एनबीएफसी के साथ, बैंकों के साथ, राइट, कि जिससे कि खबर मिल सके कि किस प्रकार के फ्रॉड हो रहे हैं, जिसको रोकने में सहायता की जा सके, राइट। इंश्योर किया जा सके कि ऑनलाइन डिजिटल कॉमर्स प्लेटफॉर्म जो है वो वार्निंग प्रोवाइड कराएं, right, to alert customers to risk of fraud, यानी कि बार बार जैसे कि ये अमेजॉन हो गया, अलीबाबा हो गई, राइट, फ्लिपकार्ट हो गई, ये सब जो ई कॉमर्स जो कंपनीज हम लोग को देखने को मिलती हैं, तो ये कस्टमर को अपने बार बार बताएं, इन्फॉर्मेशन दें कि फ्रॉड से बचें, फ्रॉड से बचें, अपनी ओटीपी किसी को ना दें, गलत डिटेल किसी को ना दें, तो कस्टमर्स को अवेयर करें, मतलब ये वाली बात यहाँ पर बताई गई। और कृषि NBFC non banking financial companies को कम लागत वाली पूंजी तक पहुंच बनाने के लिए सक्षम करना, राइट, तो लो कॉस्ट कैपिटल का एक्सेस जो है वो मिल सके एनबीएफसी को, और फिर वो क्या कर सके, बेहतर long term digital outcome achieve करने के लिए फिजिकल और डिजिटल मॉडल जो है वो डिप्लॉय कर सकें, राइट, इसका विस्तार कर सकें। और डिजिटाइज करना लैंड रिकॉर्ड को, जो कि अगेन एक मेजर बूस्ट प्रोवाइड कराएगी इस सेक्टर में, क्योंकि रिकॉर्ड्स अगर डिजिटाइज हो जाएंगे तो आसानी से बैंक को भी जो है वो कोलेटरल के तौर पर उस रिकॉर्ड को, रिकॉर्ड को चेक करके, मतलब बैंक, बैंक को क्या चाहिए, बैंक को तो सिर्फ ये देखना है कि सामने वाला व्यक्ति, बैंक अगर सामने वाले व्यक्ति को लोन चुकाती है तो वो, अ, मतलब वो ना हो जाए, यानी कि लैप्स ना हो जाए, यानी कि एनपीए ना हो जाए, नॉन परफॉर्मिंग एसेट ना बन जाए उसका लोन, राइट, कि सामने वाले को लोन दिया और फिर वो चुका ही नहीं रहा, तो बैंक का यहाँ पर नुकसान हो गया। तो बैंक क्या कर सके, देख सके कि सामने वाले व्यक्ति के पास कितनी प्रॉपर्टी है, क्या है, तो उसका एक लैंड रिकॉर्ड जो है वो डिजिटाइज करने की आवश्यकता बताई गई है। और कम भीड़ भाड़ के साथ शहरों में ट्रांजिट को सुलभ बनाने के लिए मौजूदा स्मार्टफोन और कॉन्टैक्टलेस कार्ड का लाभ उठाते हुए एक समावेशी इंटर ऑपरेबल और पूरी तरह से खुली प्रणाली बनाने का लक्ष्य होना चाहिए। मतलब कि कुल मिला के इन्होंने बोला कि जिन लोग के पास मोबाइल है, राइट, तो उसमें कुछ ऐसी एप्लीकेशन होनी चाहिए या ऐसी कार्ड की सुविधा प्रोवाइड करनी चाहिए एक सिटी के अंदर ट्रांजिट को एक्सेसिबल बनाने के लिए, यानी कि जो जो होता है ना कि बस के थ्रू, रेलवेज के थ्रू, मेट्रो के थ्रू एक इंडिविजुअल अगर मूवमेंट करते हैं, ट्रांसपोर्ट वगैरह करते हैं अपनी सिटी के अंदर, तो वो एक ही पर्टिकुलर पेमेंट सिस्टम के थ्रू कर सकें वो आसानी से, राइट। तो ये वाली चीज यहाँ पर बताई जा रही है। डिजिटल फाइनेंशियल इंक्लूजन इनिशिएटिव जो इंडिया में लिए गए, जैसे कि जनधन आधार मोबाइल, जैम ट्रिनिटी जिसको हम लोग बोलते हैं, तो आधार, प्रधानमंत्री जनधन योजना और मोबाइल कम्युनिकेशन को मिलाया गया, राइट, और सिटीजन्स जो है उन तक गवर्नमेंट की सर्विसेज जो है वो मिल सके, उस पर ये मेन फोकस किया। मतलब कि लोग बाग जो है उनका बैंक अकाउंट खुलवाना, लोगों तक मोबाइल बैंकिंग की सर्विसेज प्रोवाइड कराना, राइट, और जो भी सरकारी सर्विसेज हैं वो लोगों तक इस पर्टिकुलर जनधन आधार मोबाइल ट्रिनिटी के थ्रू मिल सके, यानी कि उन्होंने अपने आधार को भी लिंक किया हुआ है जिससे जिससे कि बेनिफिशियरी को जो है वो आइडेंटिफाई किया जा सके, राइट। तो ये जो ट्रिनिटी थी इसके थ्रू जो है वो लोगों तक सरकारी सर्विसेज जो है वो आसानी से पहुंचाई गई। एस्टीमेट के आधार पर मार्च 2020 में टोटल नंबर जो बेनिफिशियरीज हैं जनधन स्कीम के वो 380 मिलियन से भी ज्यादा बताए गए हैं, राइट। इसके अलावा और दूसरा क्या था हमारे इनिशिएटिव इंडिया के अंदर जिसके थ्रू डिजिटल इंक्लूजन को हमने बढ़ाया, फाइनेंशियल सर्विसेज को एक्सपेंड किया रूरल और सेमी अर्बन एरियाज के लिए। Reserve Bank of India, NABARD, National Bank for Agriculture and Rural Development, इन्होंने इनिशिएटिव लिए जिससे कि फाइनेंशियल इंक्लूजन गांव क्षेत्र में जो है वो प्रमोट किया जा सके। जैसे कि इन्होंने बैंक की ब्रांचेस रिमोट एरियाज पर, ऐसे एरियाज पर जहां पर पहुंच थोड़ी सी मतलब मुश्किल होती है, यानी कि कनेक्टिविटी थोड़ी सी मुश्किल होती है, यानी कि दूर दराज के जो एरिया होते हैं रिमोट एरियाज, तो वहां पे बैंक की ब्रांचेस खुलवा दी। किसान क्रेडिट कार्ड इशू कर दिए। सेल्फ हेल्प ग्रुप जो है उसको उसको बैंक के साथ लिंक कर दिया जिससे कि सेल्फ हेल्प ग्रुप को जो है वो लोन मिल सके, क्रेडिट मिल सके, राइट। इसमें ऑटोमेटेड टेलर मशीन जो है एटीएम, उसको बढ़ा दिया, उसके नंबर को बढ़ा दिया। बिजनेस करस्पॉन्डेंट मॉडल जो बैंकिंग का है उसको स्टैब्लिश कर दिया, राइट। इसके अलावा PIDF scheme, payment infrastructure development scheme लाई गई और सिक्योरली डिजिटल पेमेंट हो सके उसको प्रमोट करने के लिए यूपीआई, यूनिफाइड पेमेंट इंटरफेस, जो NPCI National Corporation of India का हम लोग को देखने को मिलता है कि ये इनिशिएटिव है, राइट, डिजिटल पेमेंट का, तो इसको सिक्योर बनाया जा सके, जैसे पहले हुआ करता था उसके कंपैरिजन में और सिक्योरिटी प्रोवाइड की जाए, तो वो, वो उन, उस पर काम हुआ। इसके अलावा इन्होंने और क्या किया, तो लोग बाग जो है वो माइक्रो एटीएम का उपयोग करके किसी भी समय कहीं भी किसी भी जगह पर आधार इनेबल्ड बैंक अकाउंट का उपयोग कर सकते हैं, मतलब किसी भी एटीएम पर अपने आधार को जो है वो टाइप करके अपने बैंक अकाउंट के साथ उसको जो है वो लिंक कर सकते हैं, मतलब आधार नंबर के थ्रू पैसे वगैरह भी जो है वो निकाल सकते हैं या पैसे ट्रांसफर कर सकते हैं। तो ये आधार इनेबल्ड पेमेंट सिस्टम के थ्रू ये चीज पॉसिबल हो पाई। यूएसएसडी के बारे में आपको पता होगा, जैसे कि अनस्ट्रक्चर्ड सप्लीमेंट्री सर्विस डेटा जैसे हम लोग बोलते हैं कि लोग जो है वो बिना इंटरनेट के मोबाइल बैंकिंग का उपयोग कर सकते हैं, राइट। तो वो इस पर्टिकुलर सर्विस के थ्रू पॉसिबल हो पाया, यूएसएसडी सर्विसेज के थ्रू पॉसिबल हो पाया। इंटरनेट से कनेक्ट होते हैं तो खतरा होता है फ्रॉड वगैरह का, तो लोग जो है वो बिना इंटरनेट के थ्रू यूएसएसडी का उपयोग कर सकते हैं। जैसे कि वो बैंक के जो कस्टमर केयर जो नंबर होते हैं, जो भी नंबर हम लोग को देखने को मिलता है उस पर कॉल करके मोबाइल बैंकिंग की सर्विसेज जो है वो उपयोग कर सकते हैं। फाइनेंशियल लिटरेसी को बढ़ाने के लिए रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने एक प्रोजेक्ट लेकर आई थी जिसका नाम था प्रोजेक्ट फाइनेंशियल लिटरेसी, राइट, कि लोग जो है वो आ, मतलब डिजिटल लिटरेसी जो है वो लोग गेन कर सकें, राइट, पता लग सके उनको कि जितने भी फाइनेंशियल सिस्टम है जो डिजिटल ऑपरेट होते हैं, राइट, कि कैसे उनको डिजिटल ट्रांजैक्शन करना है, ये सब चीज़ें, और किन चीज़ों पर अवेयरनेस रखनी है, किन चीज़ों पर ध्यान रखना है ट्रांजैक्शन करते समय, तो उसके लिए प्रोजेक्ट फाइनेंशियल लिटरेसी जो है वो आरबीआई का हमें देखने को मिला था। ये क्वेश्चन आ सकता है कि प्रोजेक्ट फाइनेंशियल लिटरेसी किसका है, आरबीआई का है, आपको ध्यान में रखना है। ऑब्जेक्टिव ये था प्रोजेक्ट का कि इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करानी है रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया और जनरल बैंकिंग कॉन्सेप्ट प्रोवाइड कराने टारगेटेड ग्रुप को। इसमें स्कूल और कॉलेज के बच्चे भी थे मौजूद, वुमेन भी थी, गांव क्षेत्र के और शहरी क्षेत्र के गरीब लोग मौजूद थे, राइट, डिफेंस पर्सनल और सीनियर सिटीजन, इनको जो है वो शामिल किया गया था इस सर्विसेज में इसकी जानकारी देने के लिए। पॉकेट मनी, ये एक फ्लैगशिप प्रोग्राम अगेन हम लोग को देखने को मिलता है पॉकेट मनी नाम से। ये सेबी का है, security and exchange board of India का, और NISM national institute of securities market का, जिसका मेन एम ये है कि फाइनेंशियल लिटरेसी स्कूल के बच्चों में बढ़े, तो उसके लिए ये प्रोग्राम लाया गया था। तो इस प्रकार के प्रोजेक्ट्स के नाम आपको याद होना चाहिए जो कि आप मेंस में भी उपयोग कर सकें और प्रीलिम्स के लिए भी इंपॉर्टेंट है इक्वली, क्योंकि प्रीलिम्स में भी आ सकता है, इन सब चीजों के बारे में आपसे पूछा जा सकता है। और इसी के साथ अपना लेक्चर फिनिश होता है। आपको बताना चाहूंगा कि एनवायरमेंट का कोर्स आप ज्वाइन कर सकते हैं, आपके लिए अवेलेबल है। इसमें पूरे के पूरे जितने भी एनवायरमेंट के टॉपिक्स हैं वो मैं आप लोग के टॉपिक्स कवर करा रहा हूं। हर एक टॉपिक का आपको वीडियो प्रोवाइड किया जाएगा और पूरी एनवायरमेंट की तैयारी करवाऊंगा। ये कोर्स आपके लिए इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि प्रीलिम्स के अंदर एनवायरमेंट के क्वेश्चन का वेटेज काफी ज्यादा होता है, तो हाईली रिकमेंडेड कि ये कोर्स आप ज्वाइन करें। इसमें आपको पीडीएफ मटेरियल भी दिया जा, जा रहा है और प्रैक्टिस करने के लिए क्वेश्चंस भी आपको प्रोवाइड किए जा रहे हैं मेंस के, और इसके बाद जैसे ही कोर्स खत्म होगा तो आपके लिए प्रीलिम्स के प्रैक्टिस क्वेश्चन के सेट भी मैं आपको प्रोवाइड करा दूंगा। बाकी पॉलिटी का कोर्स भी आप ज्वाइन कर सकते हैं, पूरा का पूरा पॉलिटी मैं आपका कवर कराऊंगा वीडियो लेक्चर्स के थ्रू, पूरा स्टडी मटेरियल इसमें मैं प्रोवाइड करा रहा हूं। ये कोर्स मैं ही बना रहा हूं पूरे के पूरे आप लोग के लिए, और इसमें मैं आपको प्रीलिम्स और मेंस के लिए भी प्रैक्टिस क्वेश्चंस प्रोवाइड कराऊंगा इस कोर्स के अंदर। तो इस कोर्स, ये कोर्स भी आपके लिए पॉलिटी का अवेलेबल है।
UPSC की टेस्ट सीरीज जरूर ज्वाइन कीजिए, हाईली रिकमेंडेड। अब तो आपके पास अच्छा खासा समय है, तो इस टेस्ट सीरीज में आपको टारगेट दिए जाते हैं जिन टारगेट को आपको अचीव करना होता है। तो इस टारगेट के अकॉर्डिंग आप ये सब आपकी स्मार्ट स्ट्रेटेजीज होती हैं, राइट, कि जिसके थ्रू आप अपने कोर्स को जल्दी जल्दी फिनिश कर सकते हो और अपने सिलेक्शन के चांसेस को बढ़ा सकते हो, राइट। और इसमें 15 सब्जेक्ट वाइज टेस्ट हैं, 10 फुल लेंथ टेस्ट हैं, टोटल 25 टेस्ट की टेस्ट सीरीज है। हर एक टेस्ट का डिटेल सॉल्यूशन आपको प्रोवाइड किया जाता है, इंग्लिश हिंदी दोनों में टेस्ट है, राइट। और, अ, इसके अलावा सी सेट में अगर आप कमजोर हो तो उसकी भी कोर्स अवेलेबल है आप लोगों के लिए। हिस्ट्री का भी पूरा कोर्स अवेलेबल है, एंशिएंट, Medieval और मॉडर्न इंडियन हिस्ट्री पूरी की पूरी आपको कवर करवाई जा रही है। और सोशियोलॉजी अगर आपका ऑप्शनल है तो इस कोर्स को आप ज्वाइन कर सकते हैं, राइट। और कोर्सेज को कैसे ज्वाइन करना है तो nine seven one three two eight two eight three eight ये मेरा नंबर है, इस पर आप कांटेक्ट कर सकते हैं। जैसे हिस्ट्री के कोर्स के लिए आप हिस्ट्री कोर्स लिख दें और इस नंबर पर फॉरवर्ड कर दें तो आपको मैं, अ, जैसे कि लिंक जो होती है डेमो लिंक्स, यानी कि लेक्चर्स के डेमो में आपको प्रोवाइड करा दूंगा और एनरोलमेंट डिटेल्स प्रोवाइड करा दूंगा कि कैसे आप एनरोल हो सकते हैं, एडमिशन ले सकते हैं इस कोर्स में, इस प्रोग्राम में। एंड गाइस, current affairs का पीडीएफ पेड पैकेज आप लोग के लिए अवेलेबल है। डेली लेक्चर्स की पीडीएफ आपको दी जाती है, हैंडआउट नोट्स आपको दिए जाते हैं इसमें, यानी कि आपको, अ, बार-बार नोट्स बनाने की आवश्यकता नहीं होती। आप सिर्फ ये पेड पैकेज को ज्वाइन करें, आपके लिए पूरे नोट्स अवेलेबल होंगे, आपको सिर्फ उसको रिवाइज करना है, राइट। डेली रिवीजन करना है आपको। वीक के एंड में मैं आपको वीकली कंपाइलेशन देता हूं जिसमें कि आपको सेकंड टाइम रिवीजन करना होता है, वीकली रिवीजन, और फिर मैं आपको मंथली मैगजीन भी देता हूं। ये पूरे चीज की फीस है, यानी कि इस पूरी फैसिलिटी की फीस मात्र हंड्रेड रुपीज पूरे महीने की है। एक ऑफर भी है जिस ऑफर को आप ज्वाइन कर सकते हैं। और current affairs के क्वेश्चंस अगर आपको चाहिए प्रैक्टिस करने के लिए तो वो वाली फैसिलिटी भी अवेलेबल है, तो इसको भी आप अवेल कर सकते हैं। Hello guys, welcome to current affairs for UPSC, PSC, IAS. Guys, अगर आप यूपीएससी सिविल सर्विसेज की तैयारी कर रहे हैं या किसी भी स्टेट सिविल सर्विसेज एग्जामिनेशन की तैयारी कर रहे हैं तो बिल्कुल सही जगह पर आप आए हैं। यहां पर सभी सोर्सेस से न्यूज को कवर किया जाता है, जैसे कि the Hindu, Indian Express, Times of India, Live Mint जैसे जो न्यूज़पेपर्स होते हैं उनकी न्यूज को कवर किया जाता है। पीआईबी की रिपोर्ट्स को डिस्कस करते हैं, राज्यसभा टेलीविजन में जो भी इंपॉर्टेंट डिबेट्स डिस्कशन आती हैं उनको लेक्चर के दौरान कवर किया जाता है। Even EPW, down to earth योजना जैसी जो मैगजीन्स होती हैं उनके आर्टिकल्स को भी कवर करते हैं। तो आप डेली रेगुलर अगर क्लासेस को अटेंड करेंगे, रिलीजियसली क्लासेस को फॉलो करेंगे तो आपको 100% गारंटी सक्सेस मिलेगी और आपका 100% गारंटी सिलेक्शन होगा। और 100% गारंटी सिलेक्शन का बाकायदा प्रूफ दिया जाता है, नीचे डिस्क्रिप्शन पर आपको प्रूफ्स मिल जाएंगे। आप चेक कर सकते हैं कि previous year civil services एग्जामिनेशन में हमने जो टॉपिक्स कवर कराए थे उन्हीं से रिलेटेड क्वेश्चंस बने हैं। तो फटाफट चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो। इवन हम लोग काफी सारे हाई क्वालिटी जनरल स्टडीज के कोर्सेज भी ऑफर करते हैं, तो आने वाली स्लाइड्स में आपको कोर्सेज की डिटेल्स भी मिल जाएगी और हमारे दूसरे चैनल्स की इंफॉर्मेशन भी आपको प्रोवाइड करा, करा दी जाएगी आने वाले स्लाइड्स में। और गाइज नीचे डिस्क्रिप्शन पर टेलीग्राम के चैनल की लिंक भी आपको मिल जाएगी, आप उस चैनल को भी ज्वाइन कर सकते हैं। प्लस डिस्कशन ग्रुप भी है जहां पर काफी सारे सिविल सर्विसेज के एस्पिरेंट्स मौजूद हैं जो कि डेली बेसिस पर, अ, अपने जो भी डाउट्स वगैरह जो होते हैं उनको डिस्कस करते हैं, तो आप उसको ज्वाइन कर सकते हैं। तो फुल फोकस के साथ स्टार्ट करते हैं current affairs की क्लास को। बट बिफोर that ये कुछ कोर्सेज की डिटेल्स और हमारे चैनल्स की डिटेल्स हैं। हेलो गाइस, नाम के आगे आईएएस आईपीएस लगाने की तैयारी शुरू करते हैं। आज पेपर वन से रिलेटेड कोई टॉपिक नहीं आया है, डायरेक्टली पेपर टू के टॉपिक्स को शुरू करेंगे। एक इन्फॉर्मेशन मैं आप लोग को देना चाहता हूं कि current affairs का रिवीजन सीरीज जो है वो आपकी शुरू हो गई है। टारगेट 2021 प्रीलिम्स को ध्यान में रखते हुए, अ, जो है ये सीरीज मैं तैयार कर रहा हूं। इसका ऑलरेडी कल के दिन एक लेक्चर अपलोड हो चुका है। लेक्चर जो है वो कहां पर मिलेगा? टीचमिंट क्लासरूम पर मिलेगा। टीचमिंट एक एप्लीकेशन है, राइट। टीचमिंट एंड्रॉइड पर आप इसे डाउनलोड कर सकते हैं और इस क्लास आईडी को डाउनलोड करने के बाद इस क्लास आईडी को आप एंटर करेंगे तो आप मेरी क्लास में ज्वाइन हो जाएंगे, राइट। यानी कि मतलब विद इन कुछ घंटों में, चार पांच घंटों में जो है वो मैं आपको अप्रूव कर दूंगा, आप जो है वो ज्वाइन हो जाएंगे इस क्लास में और आपको रेगुलरली यहाँ पर जो है वो current affairs की रिवीजन क्लास मिलेंगी। डेली जो है वो पांच दिन की न्यूज अपन कवर करेंगे, यानी कि रिवाइज करेंगे पांच दिन की न्यूज का। जैसे कि जनवरी से शुरू हुआ है तो जनवरी से जो है वो यानी कि एक से पांच जनवरी, हालांकि एक से दस जनवरी तक ऑलरेडी क्लास जो है वो हो चुकी है। और इसके बाद अब आगे आगे यानी कि प्लस फाइव प्लस फाइव हर, हर पांच दिन का हम लोग जो है वो रिवीजन करेंगे। मुझे स्टूडेंट बोल रहे थे कि सर जनवरी से पढ़ने की क्या जरूरत है, हम लोग जो है वो मई से क्यों नहीं पढ़ सकते, क्योंकि अभी तो एग्जाम की डेट जो है वो आगे बढ़ गई है। तो नहीं गाइस, आपके यूपीएससी का जो एग्जाम आपका हुआ था, अ, 2020 में, उस समय भी डिले हुआ था, अक्टूबर में ही एग्जाम हुआ था। बट यूपीएससी के अंदर जो है वो आपसे जो current affairs पूछे गए थे 2020 के कुछ ही current affairs पूछे गए थे, बट 2019 के और 2018 के एंड के current affairs जो है वो पूछे गए थे, राइट। उनसे रिलेटेड जनरल स्टडी से लिंक करते हुए क्वेश्चंस आए थे। तो आपको मतलब यूपीएससी 2021 के लिए जनवरी 2020 से ही जो है वो current affairs करना है और उसका मैं आपको रिवीजन कराऊंगा और बहुत ही आराम से कंफर्टेबली जो है वो पूरा आपके हर एक टॉपिक जो है वो कवर हो जाएंगे रिवीजन के तौर पर। और टारगेट किया गया प्रीलिम्स कि प्रीलिम्स में किस टाइप के क्वेश्चंस आपसे पूछे जाएंगे, जिससे कि आप प्रीलिम्स जो है वो 100% गारंटी निकाल पाए।
तो उस हिसाब से मैं आपकी तैयारी करवा रहा हूँ। और फ्री में ये सीरीज जो है वो आपकी चल रही है, कोई भी कोर्स फीस नहीं है इसकी, आप इसको ज्वाइन कर सकते हैं, अटेंड कर सकते हैं, राइट। सो गाइस, बात करेंगे international nurses and midwives day के बारे में। तो इस टॉपिक को पढ़ाने से पहले एक क्वेश्चन आप लोगों के लिए, कल की जो रिवीजन क्लास जिन स्टूडेंट्स ने अटेंड करी होगी उसका आंसर ये दे देंगे। आप बताइए कि किस पर्टिकुलर ऑर्गेनाइजेशन ने 2020 को, 2020 को year of the nurses and midwife जो है वो डिक्लेयर किया था। Year of nurses and midwife जो है वो सन 2020 का साल है, राइट, यानी कि जो ये साल मिडवाइफ्स और नर्सेज का है 2020 का। तो ये चीज किसने कही थी, ये घोषणा किसने करी थी, बताइए जरा, किस ऑर्गेनाइजेशन ने करी थी, राइट, नीचे कमेंट बॉक्स पे लिखकर। तो ये जो दिवस है गाइस, ये 12 मई को मनाया जाता है, international nurses and midwife day. इसकी जो थीम है ये क्या है, देखो आप हिंदी मीडियम से अगर तैयारी कर रहे हैं तो जितने भी, मैंने आपको कई बार बता चुका हूं कि जितने भी इंटरनेशनल डेज होते हैं या कोई भी इवेंट होता है उससे रिलेटेड कोई थीम आती है तो उसको आपको इंग्लिश में ही देखना है। A voice to lead a vision for future health care, आने वाले जो फ्यूचर में जो हेल्थ केयर होगा जिस हिसाब का, तो उसके लिए अच्छी तैयारी करनी है। तो ये चीज क्यों कही गई, क्योंकि देखो कोरोना वायरस ने जो है वो आईना दिखा दिया कि हेल्थ केयर सिस्टम पूरे दुनिया भर का कैसा है, आईना दिखा दिया, राइट, बता दिया कि हेल्थ केयर सिस्टम को इंप्रूव करने की आवश्यकता। और हेल्थ केयर सिस्टम के अंदर सिर्फ हॉस्पिटल, डॉक्टर, नर्सेज नहीं आते, पूरा इकोसिस्टम कि एक जगह से मेडिसिन जहां पे बन रही है वहां से लोगों तक मेडिसिन पहुंचे, यानी कि पेशेंट्स तक मेडिसिन पहुंचे, तो वो पूरा जो सफर होता है लास्ट माइल तक का, वो पूरी चीज इसमें कवर्ड होती है हेल्थ केयर सिस्टम में, राइट। तो हमने देखा कि हमारा इंडिया का भी हेल्थ केयर सिस्टम काफी खराब, राइट, तो असलियत दिखा दी कोरोना वायरस ने कि अब इंप्रूव करने की आवश्यकता है। तो ये वाली चीज यहां पर बताई जा रही है कि आवाज लगाने की आवश्यकता है, राइट, फ्यूचर हेल्थ केयर को इंप्रूव करने के लिए। तो ये वाली चीज हम लोग को इसकी थीम के तौर पर देखने को मिली। 1965 में इस दिवस को इंटरनेशनल काउंसिल ऑफ नर्सेस के द्वारा शुरू किया गया था। इस दिन फ्लोरेंस नाइटेंगल की बर्थ एनिवर्सरी हम लोग को देखने को मिलती है। फ्लोरेंस नाइटेंगल से रिलेटेड कुछ बात करें गाइस, तो रिवीजन आपने किया होगा कल का, तो उसमें फ्लोरेंस नाइटेंगल के बारे में भी हमने डिस्कस किया था। तो इंग्लिश नर्स थी, सोशल रिफॉर्मर थी, स्टैटिस्टिशियन थी, इटली में इनका जन्म हुआ था। लेडी विथ लैंप, यहां पर लिखा नहीं हुआ है पर आप कहीं पर लिख लो, लेडी विथ लैंप इस रूप में भी ये जानी जाती थी। इनको ये नाम दिया था लेडी विथ लैंप, क्योंकि रात में जाकर ये जो है वो जितने भी लोग थे, जख्मी लोग थे क्रीमियन वॉर में, जो सोल्जर्स जो जख्मी हुए थे, जो लोग बाग जख्मी हुए थे, तो उनकी सेवा करती थी ये क्रीमियन वॉर के समय पर। तो लेडी विथ लैंप के रूप में इन्हें जाना जाता है फ्लोरेंस नाइटेंगल को। अब बात करेंगे वर्ल्ड फूड प्राइज की। वर्ल्ड फूड प्राइज, तो देखिए डॉक्टर शकुंतला हरक सिंह थिलस्टेड, ये एक ग्लोबल न्यूट्रिशन एक्सपर्ट हैं, वैश्विक पोषण विशेषज्ञ हैं, इंडियन डिसेंट के, भारतीय मूल के, राइट। इन, इनको 2021 का प्रेस्टीजियस वर्ल्ड फूड प्राइज से इनको सम्मानित किया है। इन्हें वर्ल्ड वर्ल्ड फूड प्राइज मिला है 2021 का, क्योंकि इन्होंने रिसर्च करी थी। किस चीज की रिसर्च करी थी?
कि holistic nutrition sensitive approaches aquaculture और फूड सिस्टम की तैयार करनी है। यानी कि इन्होंने कुछ अप्रोचेस के बारे में बताया था कि किस प्रकार से एक्वाकल्चर और फूड सिस्टम में हम लोग न्यूट्रिशियस, न्यूट्रिशन को ध्यान में रखते हुए जो है वो करें, यानी कि कार्य करें, यानी कि ऐसा सिस्टम बनाएं, चाहे वो फूड सिस्टम का हो या एक्वाकल्चर का हो, जिसमें न्यूट्रिशन को ध्यान में रखा जाए, यानी कि मेन जो, अ, सेंटर में जो चीज होनी चाहिए वो न्यूट्रिशन की होनी चाहिए, राइट। क्योंकि हमारी कंट्री की भी अगर हम लोग बात करें और ऑल ओवर वर्ल्ड की भी हम लोग बात करें तो माल न्यूट्रिशन, कुपोषण एक बड़ी समस्या है। इवन सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल जो है यूनाइटेड नेशन का, जो टोटल 17 सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल है, उनमें से एक गोल ये भी कहता है एंड हंगर, भुखमरी को खत्म करो 2030 तक। तो भुखमरी जो है और, और कुपोषण जो हम लोग को माल न्यूट्रिशन जो देखने को मिल रहा है वो बहुत बड़ी प्रॉब्लम है, तो उसको रिजॉल्व करने के लिए इन्होंने कुछ अप्रोचेस बताई हैं, राइट। वर्ल्ड फूड प्राइज के बारे में थोड़ी सी चर्चा करें गाइस, तो वर्ल्ड फूड प्राइज एक इंटरनेशनल ऑनर हम लोग को देखने को मिलता है जो कि रिकॉग्नाइज करता है एक इंडिविजुअल के अचीवमेंट को, यानी कि कोई व्यक्ति पूरे दुनिया भर में खाने की अवेलेबिलिटी, क्वांटिटी, क्वालिटी को इंप्रूव करने के लिए काम करता है, यानी कि ओवरऑल ह्यूमन डेवलपमेंट के लिए इस प्रकार से काम करता है, खाने को ध्यान में रखते हुए, यानी कि फूड क्वालिटी क्वांटिटी को इंप्रूव कर, करने के लिए वेरियस रिसर्च कंडक्ट करता है, राइट, अचीवमेंट हासिल करता है। तो ऐसे व्यक्ति को रिकॉग्नाइज करते हुए ये अवार्ड जो है वो दिया जाता है। कौन सी कौन सी फील्ड कवर्ड है इस अवार्ड के अंदर? तो फूड सप्लाई, पूरे दुनिया भर का फूड सप्लाई जिसके अंदर plants, animal, soil science, food science and technology, nutrition, right, rural development, ये सब एरियाज कवर है। और अभी जिनको ये अवार्ड मिला है तो कभी-कभी स्टेट सिविल सर्विस पूछ लेती है डायरेक्टली नाम कि किनको अवार्ड मिला है, किस फील्ड में मिला है, तो न्यूट्रिशन की फील्ड में आप थोड़ा सा ध्यान में रखना, शकुंतला जी को ये अवार्ड मिला है। एलिजिबिलिटी क्या होती है कि कौन-कौन व्यक्ति एलिजिबल होते हैं, तो कोई भी इंडिविजुअल किसी भी रेस का हो, रिलीजन का हो, नेशनलिटी का हो या पॉलिटिकल बिलीफ रखता हो, सभी के लिए ये ओपन है। कैश प्राइस भी इस अवार्ड के साथ दिया जाता है 2.5 लाख यूएस डॉलर। और वर्ल्ड फूड प्राइज फाउंडेशन, विश्व खाद्य पुरस्कार फाउंडेशन, इनके द्वारा प्रस्तुत किया जाता है, जिसमें 80 से भी ज्यादा कंपनीज, इंडिविजुअल हम लोग को एज अ डोनर्स के तौर पर देखने को मिलती हैं। थोड़ी सी बात हम लोग नॉर्मन ई बोरलाग के बारे में भी करेंगे, राइट। तो नोबेल पीस प्राइज के ये विजेता है। 1970 में नोबेल पीस प्राइज इनको मिला था क्योंकि इन्होंने पूरे दुनिया भर के एग्रीकल्चर के इंप्रूवमेंट के लिए काम किया था, राइट, और इसी के लिए इन, इनको ये प्राइज मिला था और इन्हें फादर ऑफ ग्रीन रेवोल्यूशन कहा जाता है। ये क्वेश्चन आ चुका है पहले भी। फादर ऑफ ग्रीन रेवोल्यूशन किसे कहा जाता है? नॉर्मन ई बोरलॉग को, राइट। तो पूरे दुनिया भर में एग्रीकल्चर एडवांसमेंट के लिए इन्होंने काम किया था। वर्ल्ड फूड प्राइज जो है वो 1986 में क्रिएट हुआ था जनरल फूड कॉर्पोरेशन की स्पॉन्सरशिप के साथ, और इसे Nobel prize for food agriculture भी कहा जाता है। बहुत बड़ी बात है। एम एस स्वामीनाथन जो father of Indian green revolution है, तो फादर ऑफ ग्रीन रेवोल्यूशन पूछ लिया जाए तो नॉर्मन ई बोरलॉग, और इंडियन ग्रीन रेवोल्यूशन पूछ लिया जाए तो एम एस स्वामीनाथन, याद रखिएगा। तो ये पहले रेसिपिएंट थे इस अवार्ड के, यानी कि सबसे पहला अवार्ड एम एस स्वामीनाथन जी को ही मिला था 1987 में। तो ये वाली चीज आप थोड़ी सी ध्यान में रखिएगा। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं जिनसे रिलेटेड प्रीलिम्स में आपके क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं। वैक्सीन हेजिटेंसी, ये मेनली टॉपिक मेंस के लिए ज्यादा है, राइट। वैक्सीन हेजिटेंसी का तो छत्तीसगढ़ के अंदर जो ग्रामीण और दूर दराज के जिले के अधिकारी कोविड के खिलाफ लड़ाई में ग्रामीणों के बीच टीके की झिझक को दूर करने की रणनीति के रूप में आदिवासी कार्यकर्ताओं को शामिल कर रहे हैं। तो देखो हो क्या रहा है छत्तीसगढ़ के अंदर, दूर दराज के एरिया है, गांव क्षेत्र के एरिया, वहां पर लोग मना कर रहे हैं कि उनको वैक्सीन नहीं लगानी है, राइट। वैक्सीन को लेकर हेजिटेंसी उनमें हम लोग को देखने को मिल रही है, एक प्रकार का डर भी है। और काफी सारे लोग जो है उन्होंने मिथ वगैरह भी फैला रखा है कि वैक्सीन को लगाकर इंडिया के अंदर बूढ़ों को मारा जा रहा है, क्योंकि 45 प्लस की हम लोग को देखने को मिला था कि अलाउ किया गया था पहले, तो कह रहे थे कि ओल्ड एज पॉपुलेशन है उसको मारने का जो है ये वो है मकसद है सरकार का, राइट। तो ऐसी चीज हो रही थी कि वैक्सीन लगा के मारा जा रहा है लोगों को। तो ऐसी जो है होती है ना फेक बिलीफ, फेक हम लोग को न्यूज़ वगैरह इस प्रकार की प्रमोट हो जाती है, लोग जो है वो शेयर वगैरह करने लगते हैं और उसके कारण हमें देखने को मिलता है कि लोगों के अंदर ये ऐसी बिलीव आ जाती है। तो ये, ये उसी का कारण है। तो देखो फेक न्यूज़ का कारण है। तो लोग आज के समय में वास्तविक सूचनाओं की तुलना में फर्जी खबर पर तेजी से विश्वास करते हैं। ये बात बिल्कुल सच है। व्हाट्सएप बिगाड़ के रखा है लोगों को सोशल मीडिया ने। व्हाट्सएप पे कोई न्यूज आ जाती है तो, और न्यूज भी पता है बनाने वाले लोग भी बहुत अतरंगी होते हैं, इस तरीके की न्यूज बनाते हैं तो वाकई में इंसान एक बार बिलीव करने के लिए के बारे में सोचे एकदम कि बिल्कुल बताएंगे, देखो हम बिल्कुल ये फैक्ट बता रहे हैं, ये कर रहे हैं, वो कर रहे हैं, ऐसा वैसा ये वो फलाना ढिमकाना चीज़ है, तो इंसान को लगता है यार कुछ सीरियस बात है यार ये, राइट। तो, तो लोग बेचारे जिनको मतलब इतनी नॉलेज होती नहीं है तो वो फिर फंस जाते हैं इस फेक न्यूज़ में। ऐसे क-, काफ़ी सारे लोग हैं जो फेक न्यूज़ में फंसे हुए हैं। और आप तो ब्यूरोक्रेसी की तैयारी कर रहे हो, आने वाले समय में आईएएस आईपीएस हो गए, तो आप तो बिल्कुल मुझे लगता है, और मुझे पता भी आप लोग ये व्हाट्सएप की फर्जीवाड़ा न्यूज़ पे बिलीव बिल्कुल नहीं करते होगे। जो चीज़ न्यूज़ में आ रही है और ऑफिशियल न्यूज़पेपर्स में जो हमें देखने को मिल रही है, और बाकायदा खुद आप वेबसाइट पे जाकर या खुद न्यूज़पेपर हाथ में रखकर नहीं देखोगे तब तक आपको विश्वास नहीं करना है। ये वाली भी चीज़ होती है, ठीक है। यानी कि एक अथॉरिटी का जो वो होता है ना, अथॉरिटी की क्वालिटी, यानी कि आने, आगे चल के आप ब्यूरोक्रेसी को ज्वाइन करेंगे तो ब्यूरोक्रेट की एक क्वालिटी होती है, उसको आपको आज ही से डेवलप करना है। तो आप जिस भी सोर्सेज पर बिलीव करोगे वो ऑफिशियल सोर्स होना चाहिए, ऑथेंटिक सोर्स होना चाहिए, राइट। तो उसके अलावा आपको किसी और दूसरे सोर्स पर बिलीव नहीं करना है, राइट। तो ये वाली चीज हम लोग को देखने को मिल रही है। वे या तो मानते हैं कि टीका उन्हें मारने वाला है, राइट, या फिर उन्हें नापुंसक बनाने वाला है। तो खतरनाक चीज है यार ये तो, राइट, ऐसी है ये सब चीजें। तो क्या हो रहा है, तो पोस्टर और लोक गीतों, तो फोक सॉन्ग और पोस्टर्स के माध्यम से प्रशासन ग्रामीण और आदिवासी आबादी को आकर्षित करने की कोशिश कर रहा है। एडमिनिस्ट्रेशन ट्राई कर रहा है कि ट्राइबल जो पॉपुलेशन है, गांव क्षेत्र के लोग जो हैं, तो उनको वो अट्रैक्ट कर रहा है पोस्टर्स के थ्रू, फोक सॉन्ग्स के थ्रू, राइट। वे पंच और अन्य ग्राम प्रतिनिधियों, जो हम लोग को पंच देखने को मिलते हैं ना पंचायत के अंदर, पंच और दूसरे विलेज के रिप्रेजेंटेटिव हम लोग को देखने को मिलते हैं, साहूकार लोग विलेजेस के, तो उनके लिए अपना और अपने परिवार का टीकाकरण करना अनिवार्य करने जा रहे हैं। तो एडमिनिस्ट्रेशन ने बोला है कि विलेज के अंदर जो पंच है, यानी कि और विलेज के जो रिप्रेजेंटेटिव्स हैं, तो अगर उनके लिए अनिवार्य कर दिया जाए टीका लगाना, तो ऑब्वियस सी बात है कि उनको टीका लग जाएगा तो गांव के लोग बोलेंगे देखो इनको तो कुछ हुआ नहीं, इन्होंने टीका लगा लिया तो हम तो बिल्कुल लगाएंगे, मतलब ये तो अब चीज तो बेकार है। होता है ना कि अब देखो यार, एक गरीब आदमी बेचारा वो बहुत डरता है, उसी के साथ अगर एक पढ़ा लिखा और सही आदमी, जिसको वो गरीब आदमी खुद से जानता है कि हाँ यार ये जो है वो मालिक है, ये जो है वो ठीक ठाक पढ़े लिखे हैं, इनको नॉलेज अच्छा खासा, उसी गरीब आदमी के साथ सामने बैठ के वो बोलेंगे देखो मुझे लगाओ पहले टीका, आओ मुझे लगाओ। जैसे वो लीडर नहीं होता, पॉलिटिकल लीडर या फिर कोई भी लीडर, जैसे आप कल को आईएएस आईपीएस बनोगे, आप देख रहे हो कि किसी गांव, गांव में वहां पर लोगों के बीच में इस प्रकार की होता है ना, एथिक्स के पेपर फोर में भी आप ये सब केस स्टडी आ सकती है, आपको लिखा जा सकता है, इंटरव्यू में आपसे ये सब बातें की जा सकती है, राइट। कि आप आईएएस बन गए, आप अपने किसी गांव में गए, यानी कि पास के गांव में गए, आपको खबर मिली कि वहां पर लोग टीका नहीं लगा रहे हैं, आप जाओगे वहां पर बैठोगे आराम से सबके सामने, बताओगे कि आप पोजीशन पे हो, और उनको पता लग ही जाएगा कि कलेक्टर आता है तो यार अलग ही जलवे होते हैं, राइट। और फिर सबके सब खड़े होकर देखेंगे, आप बैठोगे, माइक वाइक लेके आओगे, बोलोगे नर्स को लाइए मुझे लगाइए, आइए, और किसी को बुला लोगे गांव से रिप्रेजेंटेटिव को, आओ भाई देखो कि लग रहा है कि नहीं लग रहा मुझे, तुम चेक कर लो एक बार, राइट। यहीं से तुम ही तुम ही बोलो, जैसे वो डब्बा खुलता है ना वैक्सीन का, अब उनको लगे एक और चीज होती है, देखो इनने नकली लगा दिया, उन्हीं के आदमी को बुलाओ, बोलो कि खोलो अपने हिसाब से एक वैक्सीन निकालो, हाथ रखो वही निकाली जाएगी, तो वो निकाली वैक्सीन आपने लगवा दी, राइट। उनको आपने बिलीव दिलाया कि भाई मैं लगवा रहा हूं, और अगर इसमें कुछ होता, जान जाने की अगर दिक्कत होती तो मैं भी नहीं लगवाता, देखो मैंने लगवाया ना, चलो आप आओ बैठो, सब लाइन लगाओ, ये आपके जान बचाने के लिए है, ना कि आपकी जान लेने के लिए। तो आप समझाओगे ना लोगों को, अल्टीमेटली आपको यही तो करना है, पब्लिक के साथ डील करना है डेली बेसिस पर, राइट। समझ पा रहे हो बात? तो वो वाली चीज है। इसी तरह नियोक्ताओं को अपने कर्मचारी को टीका लगवाना अनिवार्य होगा। तो एम्प्लॉयर्स जो होंगे उनके लिए मैंडेट कर दिया जाएगा कि उन्हें अपने एम्प्लॉयज को वैक्सीनेशन करवाना है। और वैक्सीन हेजिटेंसी, हिचकिचा, हिचकिचाहट, तो ये जो है वो क्या है, राइट। जोखिम में एक पीढ़ी हम लोग को ये देखने को मिल रही है, राइट। तो डब्ल्यू एच ओ द्वारा वैक्सीन हेजिटेंसी जो है, वैक्सीन हिचकिचाहट जो है, उसको टीकाकरण सेवाओं की उपलब्धता के बावजूद टीकों की स्वीकृति या इनकार में देरी के रूप में परिभाषित किया गया है। यानी कि डब्ल्यू एच ओ ने डिफाइन किया गया है कि डिले इन एक्सेप्टेंस और रिफ्यूजल ऑफ वैक्सीन की, मतलब वैक्सीन की अवेलेबिलिटी है, स्टॉक है, बट फिर भी लोग वैक्सीन नहीं लगवा रहे हैं, this is called vaccine hesitancy. तो आप लोग को डेफिनेशन पता होनी चाहिए।
और पूरे दुनिया भर के इस साल के 10 थ्रेट, टॉप 10 थ्रेट जो है, टॉप 10 खतरे हैं, उनमें से एक वैक्सीन हेजिटेंसी भी है, इसलिए आपको ये वाली चीज ध्यान रखनी है। चिंता वाली बात क्या है, तो महामारी के खिलाफ हमारे युद्ध में, राइट, तो वैक्सीन जो है वो एक एसेंशियल वेपन हम लोग को देखने को मिलता है। एसेंशियल वेपन है वैक्सीन, राइट, महामारी के इस युद्ध में, राइट, महामारी से लड़ने के लिए। और टीकों को स्वीकार करने में किसी भी तरह की हिचकिचाहट महामारी को नियंत्रित करने के हमारे प्रयास पर नकारात्मक परिणाम देगी। तो हम लोग जो इतनी मेहनत कर रहे हैं, कंट्रोल करने की कोशिश कर रहे हैं और लोग वैक्सीन नहीं लगाएंगे तो ऑब्वियसली बात है जितने भी प्रयास किए हैं वो पूरे के पूरे जीरो हो जाएंगे, विफल हो जाएंगे। तो आज की रेट में क्या करना चाहिए इस प्रॉब्लम को रिजॉल्व करने के लिए, तो आपको 3 पॉइंट्स पता होने चाहिए। एक तो लोगों के बीच में कॉन्फिडेंस डेवलप करना है, राइट, जनता को विश्वास दिलाना है, राइट, और प्रोएक्टिवली एड्रेस करना है कारणों को कि जो वैक्सीन से रिलेटेड हेजिटेंसी जो लोगों के बीच में हो रही है, लोग जो नहीं लगवाना चाह रहे हैं वैक्सीन, उसके एक्चुअल में क्या रीजन है, पहले वो कलेक्ट करो, क्योंकि रीजन पता नहीं लगेगा तब तक एक्शन नहीं ले पाएंगे टारगेटेड एरियाज पर। और लोगों को अवेयर करो कि भैया वैक्सीन आपको कुछ नहीं करेगी, राइट, वैक्सीन जो है वो आप ही के लिए, आपकी जान बचाने के लिए। तो ये 3 पॉइंट्स बस आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। अब बात करेंगे जुवेनाइल जस्टिस एक्ट 2015 के बारे में। तो इसके बारे में हम लोग बात करते हैं किशोर न्याय जे जे अधिनियम 2015। तो हाल ही में विशेषज्ञों ने चेतावनी देते हुए कहा है कि कोविड नाइनटीन के दौरान अनाथ हुए बच्चों को गोद लेने की अपील करने वाली सोशल मीडिया पोस्ट गैर कानूनी है। आज की रेट में सोशल मीडिया पोस्ट हम लोग को देखने को मिल रही है जो कि अपील कर रही है कि कोविड नाइनटीन के समय पर जो बच्चे अनाथ हो गए हैं, क्योंकि काफी सारे बच्चों ने अपने फैमिली को खो दिया, बहुत दुख की बात है, है ना, और तो उन बच्चों को जो है वो लोग अडॉप्ट कर लें, राइट। तो ये वाली जो पोस्ट है इस प्रकार की इलीगल है, तो ऐसी बेसिकली वार्निंग एक्सपर्ट्स ने दी है। तो एक्टिविस्ट जो हैं उन्होंने वार्न किया है कि ऐसी जो पोस्ट है वो इलीगल है और जुवेनाइल जस्टिस एक्ट 2015 के सेक्शन 80 और 81 के तहत ही हमें इलीगल देखने को मिलती है, जो कि प्रोहिबिट करती है कि किसी भी प्रकार की ऑफरिंग या receiving children outside the process laid down under the act as well as their sale and purchase. मतलब कि कोई भी ऐसी प्रक्रिया का प्रचार करना, प्रमोट करना, ऑफर करना, ऑफर करना मतलब प्रचार करना, कि कोई भी ऐसी प्रक्रिया ऑफर नहीं होनी चाहिए, चाहे वो ऑनलाइन हो ऑफलाइन हो, जो कि कानून के दायरे में नहीं आती। क्योंकि कानून के अंदर जिस चीज के बारे में मेंशन है कि किस पर्टिकुलर प्रक्रिया के थ्रू जो है वो अडॉप्ट करना है बच्चों को, या किसी प्रकार की सेल और परचेज वाली जो चीज होती है इस प्रकार की बच्चों की, तो ऐसी चीजें जो होती हैं वो इलीगल हो जाती हैं अनटिल अनलेस कि कानून के दायरे में ना हो तो। क्योंकि ये सब चीजें, क्योंकि ऑनलाइन इस प्रकार की पोस्ट को प्रमोट करना वो इस पर्टिकुलर कानून के दायरे में नहीं है, ऐसी प्रोसेस, राइट। तो ये वाली चीज यहां पर बताई जा रही है। और ऐसे एक्ट्स अगर होते हैं, यानी कि ऐसी, ऐसे इस प्रकार से लोग अगर करते हैं तो उनके खिलाफ कार्रवाई होती है, 5 साल की उनको सजा या फिर 1 लाख रुपए का उनको जुर्माना जो है वो भरना होता है।
प्रोसीजर क्या है? अगर जैसे कि हम बात करें, चलो ठीक है सोशल मीडिया के थ्रू ये पोस्ट कर रहे हैं तो वो इलीगल है, बट एक्चुअल प्रोसीजर क्या है ये आपको जानना जरूरी है, यही तो एग्जाम में पूछा जाएगा। तो प्रोसीजर क्या फॉलो करना चाहिए जब भी, भी किसी अनाथ बच्चे को अडॉप्ट करना है तो। तो if someone has information about a child, child in need of care, मतलब कि किसी के पास इंफॉर्मेशन है कि यार कोई बच्चा जो है वो अनाथ है और उसको देखभाल की आवश्यकता है, राइट, तो then they must contact one of four agency. तो फिर उस व्यक्ति को चार एजेंसी में से किसी एक एजेंसी को कॉन्टैक्ट करना होगा, राइट। ये चीज बहुत काम की है आपके लिए, कभी-कभी डायरेक्टली पूछ लिया जाता है 1098 नंबर जो है, चाइल्ड लाइन नंबर जो है वो क्या है, ये इंटरव्यू में पूछा गया है ऑलरेडी। तो 1098 नंबर या फिर district child welfare committee, district child protection officer या हेल्पलाइन जो state commission for protection of child rights की हम लोग को देखने को मिलती है। इन चार में से किसी भी एक जगह पर कॉन्टैक्ट कर लो, प्रॉब्लम जो है वो सॉल्व हो जाएगी। अथॉरिटी जो है फिर वो, अ, प्रोसेस की देखभाल करेंगे, राइट, क्योंकि इसके लिए अथॉरिटी बनाई गई है। Following this CWC child welfare committee, CWC, right, will access the child, right, and place him और her in the immediate care of specialised adoption agency. तो फिर पहले जाएँगे सीडब्ल्यूसी के अधिकारी, बच्चों को, बच्चों से मिलेंगे, देखेंगे, चेक करेंगे कि मतलब किसी प्रकार की इलीगल चीज तो नहीं हो रही, राइट, बच्चों के एडॉप्शन के लिए। तो वो सब चीजें चेक करने के बाद ये क्या करेंगे, ये अलाउ कर देंगे, अ, पहले तो बच्चे को जो है वो भेजेंगे स्पेशलाइज्ड एडॉप्शन एजेंसी के पास, और फिर बाद में जो है वो उस प्रक्रिया को शुरू कर दिया जाएगा जिसमें कि बच्चे जो हैं उनको माँ-बाप मिल सके, यानी कि उनकी देखभाल करने के लिए लोग उनको अडॉप्ट करने के लिए कॉन्टैक्ट कर सकें। When there is a child without a family, अगर कोई बच्चा है बिना फैमिली के, तो स्टेट बिकम्स द गार्जियन। तो फिर जो राज्य जो होता है वो बेसिकली उसका गार्जियन बन जाता है उसकी देखभाल करने का बच्चे की। तो ये वाली चीज आपको ध्यान में रखनी है कि अगर किसी बच्चे के माँ-बाप नहीं है तो फिर वो स्टेट, स्टेट की रिस्पॉन्सिबिलिटी है, इस, इस पर्टिकुलर हमारे इंडिया की रिस्पॉन्सिबिलिटी है, इंडियन गवर्नमेंट की रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि उस बच्चे की देखभाल करें, राइट। और दूसरे ऑप्शंस क्या अवेलेबल हैं चाइल्ड केयर के, तो एडॉप्शन की बात करें तो सिर्फ इकलौता एडॉप्शन ही ऑप्शन नहीं है, उसके अलावा भी हम लोग को और ऑप्शन देखने को मिलते हैं, जैसे कि बच्चे जो हैं जिनके चाचा चाची वगैरह, राइट, हम लोग को देखने को मिलते हैं, मामा मामी वगैरह हम लोग को देखने को मिलते हैं जो कि उनकी देखभाल कर सकते हैं। बच्चे जो है वो कॉन्टेक्ट कर सकते हैं उनके दूसरे फैमिली मेंबर्स वगैरह को, राइट, जिसके पास भी वो रहना चाहते हैं, राइट। तो वाली चीज हम लोग को देखने को मिलती है, तो इस प्रकार से भी हो सकता है। और इस प्रकार की सर्कमस्टेंसेज में जब बच्चे की देखभाल करने वाला कोई नहीं है तो ये बहुत ज्यादा आवश्यक है, बहुत इंपॉर्टेंट है कि उस बच्चे की देखभाल करना, राइट, राइट, यानी कि केयर करना। और आज की डेट में क्या करना चाहिए, यानी कि समय की आज की डेट में क्या मांग है, तो ये टाइम है फोकस करने का किंगशिप केयर के ऊपर। किंगशिप केयर, केयर मतलब रिश्तेदार, कि रिश्तेदार जो है वो बच्चे की देखभाल करें, राइट। और ministry of women and child development और जितनी दूसरी स्टेट, कंसर्न स्टेट डिपार्टमेंट्स हम लोग को देखने को मिलती हैं, इन्हें तुरंत जो है वो रूल्स रेगुलेशंस इस प्रकार के निकाल देने चाहिए, राइट, किंगशिप केयर प्रोग्राम से रिलेटेड, और इसे जुवेनाइल जस्टिस एक्ट के अंदर शामिल कर देना चाहिए कि जब भी, भी किसी बच्चे के माँ बाप अगर अनाथ हो जाते हैं तो उसके फैमिली मेंबर्स जो हैं बच्चे के, उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी जो है वो कर देनी चाहिए कि वो उनकी देखभाल करें, राइट। तो ऐसा करना चाहिए, राइट, बच्चे के लिए, बच्चे के आ, मतलब आगे भविष्य के लिए। तो ये वाली चीज है, इसके बारे में आप लोग को एक आइडिया होना चाहिए। अब गाइस बात कर लेते हैं जुवेनाइल जस्टिस एक्ट के बारे में प्रॉपर तरीके से। तो to comprehensively address children in conflict with law and children in need of care, right, तो केयर एंड प्रोटेक्शन। तो देखो ये किस चीज पर काम करती है, जो भी बच्चे हैं जिनको आवश्यकता है देखभाल की या फिर किसी पर्टिकुलर क्राइम के चलते बच्चे जो हैं, यानी कि होता है ना कि जुवेनाइल एक्ट के थ्रू हम लोग को देखने को मिलता है, जैसे कि कोई अगर बच्चा जो होता है 18 साल से कम की उम्र का, तो उसने अगर कोई गंभीर अपराध भी कर दिया होता है तो भी उसको फिर जुवेनाइल केयर में जो है वो रखा जाता है, राइट। तो ये वाली चीज हम लोग को देखने को मिलती है कि अगर क्राइम वगैरह भी उससे हो जाता है तो भी उसको जो है वो रेगुलर जेल्स में नहीं डाला जाता है, तो यानी कि इस ऐसे ऐसी जगह पर उनको रखा जाता है जिस जगह पर वो सीख सीख सके, राइट, यानी कि, कि जो उन्होंने किया है वो गलत है, क्योंकि ऐसा माना जाता है कि बच्चे जो है वो ग्रोइंग एज पे होते हैं, उनको एक्चुअली में पता नहीं होता कि उनके लिए क्या सही है क्या गलत है, अनजाने में कई बार बच्चों से क्राइम हो जाता है, राइट, तो वाली चीज़ भी होती है। तो it mandate setting up juvenile justice board, तो इसके अंदर इस कानून के तहत हम लोग को जुवेनाइल जस्टिस बोर्ड देखने को मिलता है, किशोर न्याय बोर्ड और चाइल्ड वेलफेयर कमिटीज, बाल कल्याण समिति हम लोग को देखने को मिलती है हर एक डिस्ट्रिक्ट के अंदर। पॉइंट टू बी नोटेड, हर डिस्ट्रिक्ट के अंदर इस कानून के तहत ये दो चीज हैं, जुवेनाइल जस्टिस बोर्ड और child welfare committee. Both must have at least one women member each, यानी कि दोनों में ही एक महिला सदस्य होनी जरूरी है, कम से कम एक महिला सदस्य। कारा की बात करें, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। कारा सेंट्रल एडॉप्शन रिसोर्स अथॉरिटी, केंद्रीय दत्तक ग्रहण संसाधन प्राधिकरण, ये बेसिकली इसको स्टैट्यूटरी स्टेटस इस कानून के तहत प्रोवाइड किया गया है, जिससे कि ये और बेहतर तरीके से और इफेक्टिव तरीके से जो है वो कार्य कर सके। कारा के आपने एडवर्टीजमेंट वगैरह भी देखे होंगे, बच्चे अडॉप्शन अगर करने हैं तो कारा के थ्रू सर्टिफाइड ही होने चाहिए, राइट, एडॉप्शन। तो ये वाली चीज बताई गई, हाँ, मतलब एडवर्टीजमेंट भी दिया जाता है टीवी में, हम लोग को देखने को मिलता है लोगों के बीच में अवेयरनेस क्रिएट करने के लिए। एक्ट के अंदर काफी सारे नए ऑफेंसेस जो कमिट होते हैं बच्चों के अगेंस्ट, जैसे कि इलीगल एडॉप्शन, राइट, बच्चों का उपयोग किया जा रहा है मिलिटेंट ग्रुप्स के द्वारा, जैसे होता है ना कुछ मिलिटेंट ग्रुप्स होते हैं, टेररिस्ट ग्रुप होते हैं, छोटे बच्चों का उपयोग करते हैं, ब्रेन वॉश कर देते हैं उनका, राइट। डिसेबल्ड चिल्ड्रन के अगेंस्ट जो है वो ऑफेंस होता है हम लोग को देखने को मिलता है, जो विकलांग विकलांग बालक जो होते हैं उनके खिलाफ अपराध हम लोग को देखने को मिलते हैं। ऐसी और भी काफी सारी चीजें इस पर्टिकुलर कानून के तहत ऐड कर दी गई थी, राइट, जो कि किसी भी कानून दूसरे कानून में नहीं है शामिल, राइट। और ऑल चाइल्ड केयर इंस्टीट्यूशन, जितने भी ऐसे इंस्टीट्यूशन है जो चाइल्ड केयर के हम लोग को देखने को मिलते हैं, बच्चों की देखभाल करने के लिए हम लोग को देखने को मिलते हैं, चाहे वो सरकार के द्वारा चलाए गए हों या फिर कोई वॉलंटरी तरीक वॉलंटरी बेसिस पर, या फिर कोई नॉन गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन चला रहा हो, यानी कि कोई मतलब कई बार होता है ना कि प्राइवेट इंस्टीट्यूशन भी इस प्रकार से सोसाइटी के लिए हम लोग को देखने को मिलता है, इस प्रकार की व्यवस्था कर देते हैं। तो कोई वॉलंटरी बेसिस पर चला रहा हो या सरकार की तरफ से हो या नॉन गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन की तरफ से हो, तो उसके लिए मैंडेटरी है इस कानून के तहत कि उसे छह महीने के अंदर अंदर जो है वो रजिस्टर कराना होगा, राइट। और कोई भी इस प्रकार का चाइल्ड केयर इंस्टीट्यूशन जो कि रजिस्टर नहीं है तो वो जो है वो इलीगल माना जाएगा और उस इंस्टीट्यूशन को चलाने वाले के खिलाफ सख्त कार्रवाई की जाएगी इस कानून के तहत। ठीक है, तो ये वाली चीज है जिसके बारे में आप लोग को एक आइडिया होना चाहिए। अब हम लोग बात करेंगे चौथे इंडिया स्विस फाइनेंशियल डायलॉग के बारे में, fourth India Swiss financial dialogue. कल मुझे कोई स्टूडेंट ने मैसेज किया था, रेगुलर स्टूडेंट ही थी वो, उन्होंने बोला था कि सर इंटरनेशनल रिलेशंस के लिए टॉपिक्स बताइए current affairs के। तो ये टॉपिक्स जो मैं पढ़ाता हूँ वो सभी के होते हैं। ये देखो, ये वाला टॉपिक आईआर का है, इंडिया और स्विट्जरलैंड के बीच में कैसे रिलेशन है उसको अभी हम लोग थोड़ी देर में जानेंगे। और अभी आपको बता दें कि चौथा हम लोग को इंडिया स्विस फाइनेंशियल डायलॉग देखने को मिला, वर्चुअली हुआ था ये वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के थ्रू। डायलॉग्स के दौरान, वार्ता के दौरान क्या-क्या बातें हुई तो उसकी बात करते हैं। तो देखो, काफी चीजों में, काफी एस्पेक्ट में इंडिया और स्विट्जरलैंड मिलकर कोलैबोरेट करेंगी, जैसे कि इन्वेस्टमेंट की फील्ड में IFSCA international financial service centre authority की फील्ड में मिलकर काम करेगी, national investment and infrastructure fund NIIF में, फिनटेक में, सस्टेनेबल फाइनेंस में और क्रॉस बॉर्डर फाइनेंशियल सर्विसेज में, इन एरियाज पर इंडिया और स्विट्जरलैंड मिलकर काम करेंगी, ऐसी बातचीत हुई अभी रिसेंटली। और जो भी मामला हम लोग को देखने को मिलता है जी ट्वेंटी से रिलेटेड, इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड से रिलेटेड, टैक्स चैलेंजेस से रिलेटेड, राइट, जो कि इकोनॉमी के अंदर डिजिटाइजेशन जो हम लोग को देखने को मिल रहा है उसके चलते उभर रहे हैं ऐसी चीजें, राइट, तो वो भी डिस्कस हुई। और मतलब इंफ्रास्ट्रक्चर फाइनेंसिंग से रिलेटेड भी बातचीत हुई, राइट। फोकस किया गया कि बायलैटरल एक्शन के ऊपर कि मिलकर जो है वो काम करें, इंडिया और स्विट्जरलैंड जो है वो मिलकर क्लीन और रेजिलिएंट एनर्जी के ऊपर काम करें पोस्ट कोविड, यानी कि कोविड जैसे ही खत्म होता है तो क्लीन एनर्जी के ऊपर, मतलब कि जैसे इलेक्ट्रिक एनर्जी यानी कि रिन्यूएबल सोर्स ऑफ एनर्जी के ऊपर काम करें, कन्वेंशनल सोर्स ऑफ एनर्जी को, को शिफ्ट करें रिन्यूएबल सोर्स ऑफ एनर्जी में, क्लीन एनर्जी में, जैसे कि Environment जो है वो स्वच्छ रहे, क्लीन Environment हम लोग को देखने को मिले, क्लीन और ग्रीन Environment जिसको हम लोग बोलते हैं, ठीक है। तो ये सब कुछ चीजें हुई अभी रिसेंटली, जिसका एक आपको आइडिया होना चाहिए कि ये जो चौथी जो मीटिंग हम लोग को देखने को मिली थी, चौथा इंडिया स्विस फाइनेंशियल डायलॉग हुआ था, उसमें क्या-क्या चीजें बात, बातचीत हुई। अब देखो फाइनेंशियल डायलॉग है तो ये इन्वेस्टमेंट, फाइनेंस, इन सब चीजों की बात करेंगे, है ना। और <clears throat> इंडिया और स्विट्जरलैंड के रिलेशन कैसे हैं, तो पॉलिटिकल रिलेशन पहले जानते हैं, राजनीतिक संबंध की बात करते हैं। तो ट्रीटी ऑफ फ्रेंडशिप हुई थी इंडिया और स्विट्जरलैंड के बीच में न्यू दिल्ली में, ये 1948 में साइन हुई थी। ट्रीटी ऑफ फ्रेंडशिप दोनों कंट्री के बीच में अब संबंध यहां से शुरू हुए। इंडिया की पॉलिसी जो नॉन अलाइनमेंट की देखने को मिली थी, आपको पता होगा इंडिया की नॉन अलाइनमेंट की पॉलिसी थी एक, राइट, हमें देखने को मिला था जब दो सुपर पावर थी यूएसएसआर और यूएसए, राइट, जब ये दोनों आपस में लड़ रही थी तो हमने बोल दिया था हम किसी का भी जो है वो साथ नहीं देंगे, हम अलग ही हैं, राइट। थर्ड वर्ल्ड हम लोगों ने क्रिएट कर लिया था। तो ये आपने इंटरनेशनल रिलेशंस में पढ़ा होगा, राइट, नॉन अलाइनमेंट पॉलिसी के बारे में काफी डिटेल में, तो वही वाली चीज यहाँ पर बताई जा रही है। तो जो पॉलिसी थी नॉन अलाइनमेंट की और स्विट्जरलैंड की ट्रेडिशनल पॉलिसी ऑफ न्यूट्रलिटी हम लोग को देखने को मिली थी, तो इस चीज के कारण दोनों कंट्रीज के बीच में क्लो, क्लोज अंडरस्टैंडिंग डेवलप हुई। मतलब कि जो हमारी जो सोच थी, अप्रोच थी उस समय कि दो सुपर पावर जो भिड़ रहे हैं, पूरी दुनिया दो पार्ट्स में डिवाइड हो गई है, उस समय हमें किसी का भी साथ नहीं देना, हमें न्यूट्रल रहना है। वैसे ही स्विट्जरलैंड की भी ये पॉलिसी थी न्यूट्रल रहने की, राइट।
इकोनॉमिक रिलेशंस की बात करें तो इंडिया और स्विट्जरलैंड बायलैटरल इन्वेस्टमेंट ट्रीटी हम लोग को देखने को मिलती है। ये अंडर नेगोशिएशन है, मतलब इस पर बातचीत अभी चल रही है, ये फाइनलाइज नहीं हुई है। नेगोशिएशन जो है वो और भी एरियाज पर हम लोग को देखने को मिल रहा है। TEPA, India EFTA, trade and economic partnership agreement, right, तो इस पर भी हम लोग को नेगोशिएशन देखने को मिल रहा है, राइट, इस पर भी बातचीत जारी है। यूरोपियन फ्री ट्रेड एसोसिएशन जो कि एक इंटर गवर्नमेंटल, ये European free trade, free trade association जो है ये इंटर गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन है। आइसलैंड, लिचेंस्टीन, नॉर्वे और स्विट्जरलैंड की ये हम लोग को इंटर गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन देखने को मिलती है। तो इंडिया जो है वो इसके साथ ट्रेड और इकोनॉमिक पार्टनरशिप एग्रीमेंट कर रही है, राइट, मतलब कि ये जो हम लोग को चार कंट्रीज देखने को मिल रही है इनके साथ इंडिया जो है वो अपने ट्रेड को आगे बढ़ाएगी, इस पर इंडिया जो है वो बातचीत कर रही है। These countries are not part of European Union, ध्यान में रखना ये कंट्री यूरोपियन यूनियन की पार्ट नहीं है। With which India is negotiating a separate trade agreement. नहीं तो फिर हम लोग यूरोपियन यूनियन के साथ ट्रेड एग्रीमेंट करते हैं, और वैसे हमारा है ही ऑलरेडी यूरोपियन यूनियन के साथ ट्रेड एग्रीमेंट, बट हम लोग इनके साथ अलग से कर रहे हैं क्योंकि यूरोपियन यूनियन की ये मेंबर नहीं है और इसलिए हम लोग इनको अलग से यूरोप के अंदर टारगेट कर रहे हैं चार कंट्रीज को। और India European Union broad based trade and investment agreement जो है, राइट, यूरोपियन यूनियन के साथ हमारा, तो वाली चीज हम लोग को देखने को मिल रही है। अब दूसरे एरिया में क्या कॉपरेशन है, तो इंडिया और स्विट्जरलैंड की ज्वाइंट रिसर्च प्रोग्राम हमें देखने को मिलती है जो कि हमने 2005 में शुरू किया था। स्किल ट्रेनिंग हम लोग को देखने को मिलता है, काफी सारे इंस्टीट्यूट्स हैं दोनों कंट्री के जो कि कोलैबोरेट करते हैं, right. Highest standard of skill training India के अंदर प्रोवाइड कराते हैं, यानी कि स्विट्जरलैंड अपने मॉडल्स के बारे में बताता है कि उसने क्या मॉडल्स अपनी कंट्री में उपयोग किए लोगों की स्किल्स को बढ़ाने के लिए, डेवलप करने के लिए, वो सब चीजें वो बताता है। भारतीय स्किल डेवलपमेंट कैंपस यूनिवर्सिटी जयपुर में है, Indo Swiss centre of excellence जो पुणे में हम लोग को देखने को मिलता है, वोकेशनल ट्रेनिंग सेंटर जो आंध्र प्रदेश में है, तो इसमें इंडिया और स्विट्जरलैंड की भागीदारी, कोलैबोरेशन हम लोग को देखने को मिलता है। Capacity building, low carbon and climate resilient city development की हम लोग को देखने को मिलती है, तो ये भी एक प्रोजेक्ट है, राइट, कि लो कार्बन, राइट, यानी कि कम से कम जो है वो, अ, कार्बन का एमिशन हो, राइट, और क्लाइमेट रेजिलिएंट सिटी डेवलप हो, मतलब कि सिटीज इस प्रकार से बनाई जाए, अ, इस प्रकार से तैयार की, किया जाए, इस प्रकार से इंफ्रास्ट्रक्चर हो, डेवलपमेंट हो इस प्रकार से कि जो क्लाइमेट रेजिलिएंट हो। आज की रेट में हम लोग को जो देखने को मिल रहा है टेम्परेचर लेवल इंक्रीज हो रहा है, उसके कारण वेरियस प्रॉब्लम्स आ रही हैं, राइट, तो वो प्रॉब्लम्स रिजॉल्व हो। देखो टेम्परेचर लेवल इंक्रीज हो रहा है, उसके कारण लोगों ने एसी वगैरह, अ, चलाना शुरू कर दिया, काफी सारी मशीन चलाना शुरू कर दी, और ये सब जब चीजें चलती हैं तो क्लाइमेट के ऊपर और भार होता है, right. Green house gas emission आपको पता होगा, यही सब सोर्सेज होते हैं ग्रीन हाउस गैस एमिशन के, क्लोरोफ्लोरोकार्बन हो गया, राइट, पता है ना ये सब बातें आपको। तो एसी से ये सब चीजें निकलती है, ऊपर से जब एसी चला रहे, कूलर चला रहे, तो क्या हो रहा है, बिजली पावर का कंजम्पशन ज्यादा हो रहा है, पावर का कंजम्पशन जब ज्यादा होगा तब क्या होगा, कोयला ज्यादा जलेगा, कोयला ज्यादा जलेगा तो क्या होगा, Environment में कार्बन डाइऑक्साइड को एमिट करेगा। तो इस प्रकार की लिंक्स आपको बिल्कुल पॉइंट बाय पॉइंट याद रहनी चाहिए और कुछ नहीं करना, याद करने की जरूरत ही नहीं है। अंडरस्टैंडिंग को ब्रॉड करो, जैसी ही आपकी अंडरस्टैंडिंग, अ, ब्रॉड हो जाएगी, कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएंगे, तो ऑटोमेटिकली आप अपने आप जो है वो, जैसे आगे जो है, मतलब मान के चलो कि एक टॉपिक आपको दे दिया जाएगा, उस टॉपिक पे आप कुछ नहीं तो ढाई सौ छोड़ो बारह सौ वर्ड्स आप लिख डालोगे, एक टॉपिक पे बोल्ड डालोगे, इतने सारे पॉइंट्स आपके पास कलेक्ट होने चाहिए। और don't worry, tension वाली बात नहीं है, ये ड्यूरिंग the preparation हो जाता है, राइट। क्योंकि कल को आप अपने आप को ये, ये सोचो ना कि आप जब आईएएस ऑफिसर बनोगे तो आपको खड़े होकर लोगों को स्पीच देना होगा, लोगों को मोटिवेट करना होगा, लोगों को वेरियस चीजों के बारे में बताना होगा। और कब बता पाओगे? जब आपको पता होगा। तो अपने अंदर इंटरेस्ट डालो। कुछ लोग बोलते हैं कि सर मन नहीं लग रहा पढ़ने में, क्या करें, मन कैसे, अ, बनाए पढ़ने में। मुझे एक स्टूडेंट बोल रहे हैं कि सर, अ, मुझे मोबाइल जो है उसका एडिक्शन हो रहा है, बार बार मोबाइल जो है वो मेरे, मैं देखता हूँ, चेक करता हूँ, नोटिफिकेशन आता है तुरंत चेक करता हूँ। और एक चीज़ बताऊँ मैं आपको, आसान सी एक ट्रिक देता हूँ। हम, हमारी जो बॉडी होती है ना वो इतनी लेजी होती है, राइट, कि अगर आप अपने मोबाइल को उठाकर दूर बेड पे रख दो साइलेंट करके, आप देख लेना आप उठकर उसके पास नहीं जाओगे, राइट, पढ़ते पढ़ते उठकर उसके पास नहीं जाओगे, राइट। करके देख लेना एक बार, पढ़ते समय अपने आसपास जितनी भी डिस्ट्रैक्शन वाली चीज है ना उसको दूर कर दो, अपने से डिस्टेंस पे रख दो। अपने से डिस्टेंस पे रखोगे ना तो आपका मन ही नहीं करेगा कौन जाए यार उठ के उतनी दूर, राइट। पढ़े रहने दो आप, लगेगा स्टार्टिंग में थोड़ा बहुत लगेगा, अगर आपने थोड़े दिन अपने आप को रेजिस्ट कर लिया कि नहीं यार नहीं जाना, या फिर टाइमर लगा दिया कि चलो एक घंटे के बाद मैं उठकर मोबाइल चेक कर लूंगा या कर लूंगी, राइट। इस प्रकार से अगर आपने प्रैक्टिस करी तो फिर देख लेना आपके हर एक एडिक्शन जो है वो आपसे दूर हो जाएंगे। तो ये कुछ ट्रिक्स होती हैं जिनको अपनाया करो अपनी पढ़ाई के दौरान, ठीक है। Swiss agency for development and cooperation ये सपोर्ट कर रही है इस पर्टिकुलर, अ, कैपेसिटीज प्रोजेक्ट जो इंडियन सिटीज के अंदर हम लोग को देखने को मिल रही है कैपेसिटीज प्रोजेक्ट, तो उसके लिए तो ये बेसिकली एसडीसी स्विट्जरलैंड जो है वो इंडिया का सपोर्ट कर रही है कि ऐसी हमारी सिटीज बने जो क्लाइमेट रेजिलिएंट हो, मतलब कि हम लोग जो बिल्डिंग्स बनाएं वो भी क्लाइमेट रेजिलिएंट हो। मतलब ऐसी बिल्डिंग आज की डेट में हो रहा है ना कि बिल्डिंग के अंदर पाइप्स लगाई जा रही हैं, वाटर, वाटर पानी की पाइपें जो है वो अंदर डाली जा रही हैं, जिसमें पानी जो है वो कंटिन्यूअसली चलता रहा है। अब पानी जो चलता रहेगा तब हमें क्या देखने को मिलेगा कि टेम्परेचर जो है वो कूल रहेगा। और भी काफी सारी चीजें आ गई हैं आज की डेट में टेम्परेचर को, अ, कूल रखने की या, अ, मतलब नॉर्मल रखने की टेम्परेचर को, अ, इस प्रकार के वो लगाए जा रहे हैं, यानी कि मटेरियल का उपयोग किया जा रहा है। तो यही सब चीजें हैं जिसमें ये हमारा सपोर्ट कर रहा है, राइट, स्विट्जरलैंड। इसका एम यही है कि इंडियन सिटीज को इस प्रकार से बनाना है, आइडेंटिफाई करना है, प्लान करना है, इंप्लीमेंट करना है ऐसे उपाय जो कि ग्रीन हाउस गैस एमिशन को रिड्यूस करें, राइट। वही बात जो मैंने अभी आपको समझाई, राइट। क्लाइमेट चेंज जो आज की डेट में बढ़ता जा रहा है उसको रोकने में मदद करें, उसको कंट्रोल करने में मदद करें, है ना, बल्कि उसको और बढ़ाएं नहीं, क्योंकि हो ये रहा है कि टेम्परेचर लेवल जो इंक्रीज हो रहा है उसके कारण जो है वो चीजों को कम करना चाहिए, ग्रीन हाउस गैसेस को, गैसेस के एमिशन को कम करना चाहिए, तो उल्टा और बढ़ा दिया गया है। तो इसी पर ही कंट्रोल करने पर अब काम किया जा रहा है। जो गलती हो गई पास्ट में उसको कंट्रोल किया जा रहा है।
अब एमएलए एलएडी स्कीम के बारे में हम लोग बात करेंगे, राइट। तो इस पर हम लोग थोड़ी सी चर्चा करते हैं। तो राजस्थान सरकार ने रिसेंटली अप्रूव किया है एक प्रपोजल को और 3 करोड़ रुपए प्रोवाइड करने की बात की गई है हर एक एमएलए को लोकल एरिया डेवलपमेंट के लिए, राइट। एमपी एलएडी स्कीम जो थी वैसे ही ये एमएलए हम लोग को स्कीम देखने को मिल रही है, एमएलए एलएडी, राइट, यानी कि एमएलए के लिए ये स्कीम हम लोग को लोकल एरिया डेवलपमेंट की देखने को मिल रही है। एमपी एलएडी स्कीम के बारे में सिविल सर्विसेज में आई थिंक कि 2020 में ही पूछा गया था, एमपी एलएडी से रिलेटेड क्वेश्चन था, राइट। तो उसके टॉपिक को भी मैंने काफी डिटेल में आप लोग को कवर कराया हुआ है। वैसे ये एमएलए एलएडी स्कीम हम लोग को देखने को मिल रही है, तो किसकी है? राजस्थान सरकार की, ध्यान में रखना। राजस्थान के अंदर जितने भी एमएलए हैं उनको 3 करोड़ रुपए दिया जा रहा है। अब उनकी जिम्मेदारी होगी कि वो लोकल एरिया को डेवलप करेंगे, राइट। अब बताया जा रहा है कि आज के समय पे कोविड नाइनटीन वैक्सीनेशन जो है उसकी व्यवस्था करने के लिए कि जो एज ग्रुप है 18 से लेकर 44 साल के लोगों तक का एज ग्रुप जो हमें देखने को मिल रहा है, जहां पर कोरोना वायरस का स्टॉक जो है वो <clears throat> नहीं आ पा रहा है, राइट। सप्लाई में कमी हम लोग को देखने को मिल रही है। अभी कुछ दिन पहले ही हम लोगों ने इशूज के बारे में डिस्कस किया था कि स्टॉक की कमी है, तो उन सब चीज़ों को रिजॉल्व करने में ही अब ये काम करेंगे, राइट। तो और खर्चे को जो है वो पूरा करने के लिए फंड जो है वो हर एक लेजिस्लेचर को प्रोवाइड किया जा रहा है और फंड उनके लिए बढ़ाया जा रहा है। अभी तक सवा दो करोड़ रुपए था, इसे 5 करोड़ रुपए हर साल का कर दिया गया है, राइट। तो ये वाली चीज हम लोग को देखने को मिल रही है, राइट। और कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स की बात करता हूं एमएलए एलएडी स्कीम के बारे में। तो ये स्टेट का वर्जन है, केंद्र सरकार की एमपी एलएडी जो स्कीम है उसी के तौर पर हम लोग को देखने को मिलती है। जैसे कि केंद्र सरकार की member of parliament local area development scheme जो है ना, एमपी एलएडी स्कीम, तो वैसे ही एमएलए एलएडी स्कीम हम लोग को देखने को मिलती है। ऑब्जेक्टिव ये है इस स्कीम का कि लोकल जो नीड्स हैं, नीड बेस्ड इंफ्रास्ट्रक्चर, तो वो क्रिएट करना, राइट। यानी कि लोकल एरिया में जिस प्रकार के डेवलपमेंट की आवश्यकता है वो आवश्यकता को पूरा करना, राइट। वहां पर एसेट्स वगैरह लेकर आना, जैसे कि वहां पर पानी की समस्या है तो वाटर टैंक की फैसिलिटी करवाना, राइट। ये सब चीजें इस प्रकार की। एजुकेशन में पीछे है वो एक एरिया, तो वहां पर स्कूल्स वगैरह ओपन करवा देना, कॉलेजेस वगैरह ओपन करवा देना, तो इस प्रकार की फैसिलिटी करना कि लोकल एरिया के डेवलपमेंट के लिए। ये स्कीम जो है वो इंप्लीमेंट की जाती है रूरल एरियाज में भी और अर्बन एरियाज में भी, याद रखना स्टेट के अंदर। एमएलए जो है उनको पैसा नहीं मिलता किसी भी प्रकार का इस स्कीम के तहत। कहा जाता है कि एमए को पैसा अलॉट हुआ है बट उनके पास जाता नहीं है। गवर्नमेंट डायरेक्टली पैसा ट्रांसफर करती है रिस्पेक्टिव लोकल अथॉरिटीज को, यानी कि जिस भी डिपार्टमेंट का वो प्रोजेक्ट होगा उस डिपार्टमेंट के पास जो है वो एमएलए सिर्फ जो है वो सील साइन लगाकर फॉरवर्ड कर देंगे और फिर उस डिपार्टमेंट के पास जो है वो पैसा आ जाएगा। मतलब कि एमएलए के पास पैसा नहीं आता, एमएलए के पास पैसा आएगा तो पैसा दबा देंगे, राइट। वैसे ही घोटाला तो होता ही है, बट इसमें भी घोटाला कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ तो होता ही है। कहीं मैं ऐसा नहीं कहता हमेशा होता है, हर क-, हर, हर एक व्यक्ति करता है, हर एक एमएलए करता है, एमपी करता है, मैं ऐसा बिल्कुल नहीं कहता, बट हाँ कुछ है, राइट। तो वो वाली चीज हम लोग को देखने को मिलती है, बट कुछ हमारे यहाँ थोड़े से ज्यादा भी हैं। चलो एनीवेज, जो भी लेजिस्लेचर्स हम लोग को देखने को मिलते हैं वो सिर्फ रिकमेंड कर सकते हैं कार्य को कि उनकी जो कॉन्स्टिट्यूएंसी है तो उसमें किस प्रकार के डेवलपमेंट करने हैं, और फिर उस कंसर्न जो डिपार्टमेंट को जो है प्रोवाइड करा दिया जाता है, राइट, सौंप दिया जाता है कार्य। फिर वो डिपार्टमेंट की जिम्मेदारी होती है उस कार्य को पूरा करना, और फिर वहां के जो एमएलए होते हैं मॉनिटर करते हैं कि कार्य जो है वो पूरा हो रहा है कि नहीं हो रहा, राइट, तो कितनी प्रोग्रेस में है। और जो अमाउंट होता है जो एमएलए को दिया जाता है वो राज्यों राज्यों पर वेरी करता है, स्टेट टू स्टेट वेरी करता है, राइट। दिल्ली के पास सबसे ज्यादा पैसा एलोकेट होता है एमएलए एलएडी के अंदर, राइट। और हर एक एमएलए जो है उनको 10 करोड़ रुपए हर साल प्रोवाइड किया जाता है। कंपैरेटिवली 5 करोड़ रुपए हम लोग को देखने को मिलता है जो अभी बढ़ाया गया राजस्थान के अंदर। वैसे दूसरी स्टेट में ऑलरेडी 5 करोड़ है काफी सारी स्टेट के अंदर, राइट। दिल्ली के अंदर 10 करोड़ दिया जाता है एमएलए को। और जो निर्देश देंगे MLA, right, local area development के लिए, तो वो भी उनकी जो गाइडलाइंस होती है वो भी डिफर करती है, क्योंकि वो डिपेंड करता है ना लोकल एरिया डेवलपमेंट। अब लोकल एरिया की जैसी नीड्स होंगी उसके अकॉर्डिंग वो गाइडलाइन जारी करेंगे। जैसे कि दिल्ली के अंदर एमएलए हम लोग को देखने को मिलता है, वो फॉगिंग मशीन के ऊपर काम करते हैं कि फॉगिंग मशीन को उन्होंने रिकमेंड किया हुआ है कि डेंगू के मच्छरों को रोकने के लिए जो मशीन आती है, सीसीटीवी कैमरा वगैरह इंस्टॉल करने के उन्होंने सिफारिश वगैरह दी है, ऐसी चीजें। वो डिपेंड करता है कि लोकल एरिया में किस चीज की आवश्यकता है, राइट। विधायक द्वारा, एमएलए द्वारा विकास कार्यों की सूची देने के बाद जिला प्रशासन द्वारा शासन के वित्तीय, तकनीकी एवं प्रशासनिक नियमों के अनुसार उनका निष्पादन किया जाता है। जैसे मैंने आपको बताया कि फिर वो जो डिस्ट्रिक्ट अथॉरिटीज जो होती है, यानी कि वो कंसर्न डिपार्टमेंट जो होता है, फिर उसके पास कार्य आ जाता है, राइट। उसके पास फिर जो भी उसको फाइनेंशियल नीड्स की आवश्यकता होती है, फिर वो जो है वो अपने मतलब नीड्स की डिमांड करते हैं कि फाइनेंस की डिमांड करते हैं कि इसमें इतना खर्चा हो रहा है, और उसके हिसाब से फिर वो कार्य जो है वो अपना शुरू करते हैं। तो वो वो कंसर्न फिर डिपार्टमेंट का रोल हो जाता है, राइट। फिर एमएलए का क्या रोल बचता है? एमएलए का रोल बचता है कि फिर उन्हें जो है वो जाकर चेक करना होता है, समय समय पर वो मॉनिटर करते हैं, है ना, प्रोजेक्ट्स को। तो इस तरीके से आपको चीजों को समझना है। एमपीएलएडी की बात करें हम लोग, member of parliament local area development scheme की, तो ये सेंट्रल सेक्टर स्कीम है। दिसंबर 1993 में इस स्कीम को अनाउंस किया गया था। इनिशियली ये scheme ministry of rural development के कंट्रोल में थी, फिर बाद में अक्टूबर 1994 में इसे ट्रांसफर कर दिया गया ministry of statistics and programme implementation. Very important point, MPLAD scheme किस मिनिस्ट्री के अंडर आती है? आपको ध्यान में रखना है ministry of statistics and programme implementation. ऐसे क्वेश्चन उठते हैं, ठीक है, तो ये चीज ध्यान में रखिएगा। अगर ऐसा आ जाए कि इनिशियली किस पर्टिकुलर मिनिस्ट्री के अंडर थी एमपीएलएडी स्कीम, तो रूरल रूरल डेवलपमेंट, राइट। तो ये चीज आपको ध्यान में रखना है। और हर साल एमपी को 5 करोड़ रुपए दिए जाते हैं दो इंस्टॉलमेंट में, 2.5 करोड़ रुपए हर 6 महीने में हम लोग को देखने को मिलता है। और फंड जो होता है एमपीएलएडी स्कीम का वो नॉन लैप्सेबल होता है, नॉन लैप्सेबल फंड हम लोग को देखने को मिलता है, राइट। यानी कि पूरा पैसा जो है वो उनको उनके मतलब एरिया के डेवलपमेंट के लिए खर्च करना होता है। ऑब्जेक्टिव क्या है, तो ये एमपी जो है मैंने आपको बताया सेम वही ऑब्जेक्टिव कि एमपी जो है उनकी यानी कि वहां पे लोकल एरिया पे किस प्रकार का उनको डेवलपमेंट करना है, तो उस चीज को रिकमेंड करते हैं वो, राइट। किस प्रकार की ड्यूरेबल कम्युनिटी एसेट जो है वो क्रिएट करना है, जैसे कि पानी के टैंक हो गए, ये सब चीजें, तो उसका रिकमेंडेशन देते हैं। वो डिपेंड करता है कॉन्स्टिट्यूएंसी टू कॉन्स्टिट्यूएंसी कि मतलब उनके एरिया में किस चीज की रिक्वायरमेंट है, राइट। जैसे कि मैंने अभी आपको समझाई दिया पूरा, आपको एक आइडिया लगी गया होगा। लोकसभा के जो सदस्य हैं वो रिकमेंड कर सकते हैं काम अपनी कॉन्स्टिट्यूएंसी के अंदर, और इलेक्टेड मेंबर जो हम लोग को राज्यसभा के देखने को मिलते हैं वो फिर अपनी स्टेट के अंदर जो है वो रिकमेंड कर सकते हैं। Point to be noted, question आ सकता है कि लोकसभा के, के जो सदस्य होते हैं, राइट, तो वो जो है वो किस किस जगह के काम जो है वो कार्य जो है वो एमपीएलएडी स्कीम के थ्रू रिकमेंड कर सकते हैं, तो वो अपनी कॉन्स्टिट्यूएंसी के जहां से वो चुने गए।
और राज्यसभा के सदस्य अपनी स्टेट में कहीं पर भी जो है वो रिकमेंड कर सकते हैं कार्य को, ठीक है। तो अपनी स्टेट में, जिस स्टेट के वो हम लोग को देखने को मिलते हैं, जिस स्टेट को रिप्रेजेंट करते हैं, राइट। तो ये वाली बात हम लोग को देखने को मिलती है। नॉमिनेटेड मेंबर जो राज्यसभा और लोकसभा के होते हैं वो भी रिकमेंड कर सकते हैं हमारी कंट्री के अंदर किसी भी जगह पर कार्य को, कि किस प्रकार का कार्य होना चाहिए। और ड्यूरेबल एसेट्स के तौर पर हम लोग को क्या देखने को मिलता है, जैसे कि नेशनल की, नेशन की प्रायोरिटी क्या है, जैसे कि पीने के पानी की समस्या को दूर करने के लिए वाटर टैंक्स वगैरह लगाना, राइट, और प्राइमरी एजुकेशन प्रोवाइड कराना, जहां पर जैसे कि चिकित्सालय वगैरह नहीं है, राइट, हेल्थ केयर फैसिलिटी नहीं है तो वहां पर हेल्थ केयर फैसिलिटी प्रोवाइड कराना। गंदगी जहां पर है, जैसे कि मैंने आपको बताया कि दिल्ली के अंदर इन्होंने डेंगू को खत्म करने की मशीन जो है वो चलाई थी, फॉगिंग मशीन नहीं होती, वो धुआं कर देती है बहुत ज्यादा मशीन, तो उस मशीन का इन्होंने व्यवस्था किया था। कहीं पर क्राइम्स वगैरह हैं, क्राइम वगैरह बढ़ रहे हैं तो सीसीटीवी हो गया और इस प्रकार की चीजें, राइट। रोड्स वगैरह हो गए जहां पर कनेक्टिविटी नहीं है, वो रोड वगैरह बनवा सकते हैं। तो ये सब ड्यूरेबल एसेट होते हैं। 2016 से एमपीएलएडी के फंड जो है उनका उपयोग किया जा रहा है, और किस स्कीम के अंदर, स्वच्छ भारत अभियान, एक्सेसिबल इंडिया कैंपेन, सुगम्य भारत अभियान जिसको हम लोग कहते हैं, राइट, और conservation of water through rain water harvesting, यानी कि रेन वाटर हार्वेस्टिंग पर भी जो है वो पैसा लगाया जा रहा है, और संसद आदर्श, आदर्श ग्राम योजना, तो इस पर भी पैसा लगाया जा रहा है, ठीक है, यानी कि इस स्कीम के तहत, इनके फंड के तहत, इन सब स्कीम में। यूनियन कैबिनेट ने अप्रूवल दिया है temporary suspension of MPLAD fund during 2020 and 2021, यानी कि एमपीएलएडी फंड जो है मेंबर ऑफ पार्लियामेंट के पास जो ये फंड है वो अभी सस्पेंड हो गए हैं 2020 और 21 के लिए और 21 और 22 के लिए। क्यों? क्योंकि कोरोना वायरस के समय पर सरकार को चाहिए पैसा, राइट, एक्सपेंडिचर करना है, खर्चा करना है, इसलिए वो बोल रहे हैं कि उन्होंने एमपी को पैसा नहीं दिया है, राइट। एमपी के जो ये फंड है, एमपीएलएडी फंड, वो कोरोना वायरस के समय पर एक्सपेंडिचर को मीट करने के लिए उपयोग में लिए गए हैं, राइट। तो it is inconsistent with the spirit of the constitution as it co-opts legislator into executive functioning. तो ये बेसिकली इसका जो क्रिटिसिज्म होता है, इसकी जो आलोचनाएं होती हैं वो कुछ इस प्रकार से होती हैं कि देखो क्या होता है, एग्जीक्यूशन का काम जो होता है वो एग्जीक्यूटिव अथॉरिटी का होता है, राइट, और लेजिस्लेचर का काम क्या होता है, कानून को बनाने का। तो जो कानून को बनाने का जो काम है इनका, वो शिफ्ट हो रहा है कहीं ना कहीं, राइट, एग्जीक्यूशन की तरफ। तो ये जो कोर स्पिरिट हमारे इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन की है कि लेजिस्लेचर का काम होगा सिर्फ कानून बनाने का, एग्जीक्यूटिव का काम होगा इंप्लीमेंट करने का, बट यहां पर क्या हो रहा है, एग्जीक्यूटिव का काम जो है वो लेजिस्लेचर्स कर रहा है। तो ये कहीं ना कहीं कोर स्पिरिट जो है कॉन्स्टिट्यूशन की उसको खराब कर रहा है, राइट। तो ये वाला, ये वाली स्कीम है एमपीएलएडी स्कीम। तो ये इसके आपको आलोचनाएं भी पता होनी चाहिए कि कुछ स्कीम के कुछ फायदे हैं तो उसके क्या नुकसान भी हैं, ठीक है। दूसरा क्रिटिसिज्म ये हम लोग को देखने को मिलता है कि करप्शन के, <laughs> वो तो है ही, वो तो बोलने वाली बात ही नहीं है, राइट। वो तो पहले ही मैंने आपको बता दिया कि करप्शन के आरोप जो है वो इस प्रकार से लगते हैं कि एमपी ने पैसा दबा लिया, राइट, वो वाली चीज है। अब देखो गाइस, ये जो आप देख रहे हो तस्वीर में, क्या लगता है आपको, क्या है? आतिशबाजी है?
गाइज ये युद्ध हो रहा है, युद्ध मैंने आपको कल बताया था, इजराइल और पैलेस्टीन आपस में भिड़ गए हैं। पैलेस्टीन की तरफ से हम लोग को एक मिलिटेंट ग्रुप देखने को मिलता है। बताओ जरा नीचे कमेंट बॉक्स पे, कल ही पढ़ा है उस मिलिटेंट ग्रुप का क्या नाम है जो कि इजराइल के साथ जो है वो लड़ाई लड़ रहा है। तो ये देखो, ये जो चीज आपको नजर आ रही है, तो उस तरफ से पैलेस्टीन की तरफ से जो है वो रॉकेट दागे जा रहे हैं और यहाँ पर हवा में ही इन रॉकेट को जो है वो समाप्त कर दिया जा रहा है इजराइल के द्वारा। तो इसी चीज के बारे में हम लोग बात करेंगे, इजराइल के आयरन डोम इंटरसेप्टर रॉकेट्स के बारे में। तो इसके बारे में चर्चा करने वाले हैं। इजराइल और फिलिस्तीन, पैलेस्टीन यानी कि इनके बीच जारी संघर्ष, इनके बीच जो कॉन्फ्लिक्ट हम लोग को देखने को मिल रहा है, तो उसमें दोनों पक्षों द्वारा हवाई हमले और रॉकेट हमले किए गए। हाल ही में गाजा पट्टी से दागे जाने वाले रॉकेटों को इजराइल के Iron Dome air defence system द्वारा बीच में ही रोक दिया गया। ऐसा प्रतीत हो रहा था कि जैसे रॉकेट किसी अदृश्य ढाल से टकरा रहे हों। देखो बिल्कुल वैसे ही लग रहा है ना कि जैसे कि रॉकेट जो है वो यहाँ पर ऊपर कहीं से जो है वो टकरा रहे हैं, यहाँ पे आते आते जो है वो टकरा गए, फट गए, वहीं पर ऊपर ही ब्लास्ट हो गए। तो इजराइल एक ऐसी कंट्री है जो कि आज की डेट में पूरी दुनिया जानती है डिफेंस के मामले में, डिफेंस टेक्नोलॉजी के मामले में बहुत पावरफुल है। इवन जैसे कि आपको शायद याद रहा होगा, मैं याद दिलाता हूं आपको कि जब हम लोगों ने जैश ए मोहम्मद के कैंप्स के ऊपर अटैक किया था, एयर स्ट्राइक जब करी थी हम लोगों ने पाकिस्तान में, राइट, पता है आपको? तो उस समय हमने जिस पर्टिकुलर टेक्नोलॉजी का यूज किया था, जिन सिस्टम्स का उपयोग किया था, अपनी हमारी जो मिसाइल जो थी ना, उसके आगे हम लोगों ने एक सिस्टम लगाया था जो कि सैटेलाइट से कनेक्टेड था, राइट, जो कि हमारी मिसाइल कहां पर जा रही है उसको डायरेक्शन देता था कि मतलब हमारी मिसाइल जैसे कि हमें कहीं पर अटैक करना है तो रिकॉर्डिंग पूरी, मतलब कि कहां पर किस जगह पर अटैक हुआ है उसकी पूरी रिकॉर्डिंग हो रही थी, राइट, इस पर्टिकुलर मिसाइल सिस्टम के थ्रू। इवन इस मिसाइल सिस्टम में ऐसी टेक्नोलॉजी भी थी कि जैसे कि जैसे होता है ना कि एक बार आपने टारगेट को लगा दिया, ठीक है, जैसे कि आपने बोला कि यहां पर जो है वो अटैक करना है, अब आपकी मिसाइल निकली वहां पर अटैक करने के लिए, तो वहां पर जाकर एक बार आपने छोड़ा अपनी मिसाइल, यानी कि लॉन्चर को गो किया आपने, यानी कि ओके किया कि हाँ अटैक करना है, तो ओके किया, एक बार जैसी मिसाइल निकल गई तो वो जाकर अटैक करेगी। इसके साथ इस सिस्टम में ऐसा है कि जैसे कि अटैक किया एकदम से, मतलब जो, जो है जिन्होंने ये ओके किया था अटैक को, राइट, जो हमारे जो होता है ना कि एयरफोर्स के दौरान जो पायलट होते हैं वही तो करते हैं पूरी चीजें, तो उन्होंने जैसे ही ओके किया अटैक को, अब उनको लगा कि नहीं यार यहाँ पे गलत जगह अटैक कर दिया मैंने, मतलब एकदम से उनको क्लिक हुआ कि नहीं यहाँ पे नहीं करना था। ये इतनी बेहतरीन टेक्नोलॉजी है कि हवा में ही हमारे हमको ऑप्शन देती है कि दूसरी जगह आपको कहां पर टारगेट करना है। जैसे कि मिसाइल हमारी यहाँ पे जा रही होगी, हमने टारगेट को चेंज कर दिया, वो चेंज होकर दूसरी जगह टकरा जाएगी। तो वो इसराइल का सिस्टम है ये। इस सिस्टम का नाम बताओगे जरा मुझे नीचे कमेंट बॉक्स पे लिखकर बताओ जरा, वीडियो को पॉज कर दो तुरंत, बताओ बताओ बताओ। स्पाइस 2000, S P I C E, SPICE 2000, ये इजराइल की टेक्नोलॉजी थी जो इजराइल ने हमें प्रोवाइड करी थी, राइट, और इसके थ्रू हम लोगों ने एयर स्ट्राइक पे कमाल किया था। तो ये वाली चीज आप लोग को पता होनी चाहिए। तो इजराइल एक ऐसा देश है, टेक्नोलॉजी के नाम से जाना जाता है, इंटरसेप्टर इसके पास है, मतलब कि कोई भी जो है वो बाहर से आने वाली, जैसे कि आपको पता होगा रशिया के साथ हमारी डील चल रही है किस टेक्नोलॉजी के ऊपर, तो बहुत ही फेमस डील है ये, कई बार इसके बारे में हम लोग पढ़ चुके हैं। Surface to air defence missile system, right, surface to air defence missile system हम लोग को देखने को मिलता है एस फोर हंड्रेड, राइट। तो इसके बारे में हमने बात करी थी। ये भी कुछ इसी प्रकार के सिस्टम का इंटरसेप्टर ही टाइप का है, मतलब कि ये काम क्या करता है, जैसे कि हम बात करें कि ये एक एरिया है, यहाँ पर इंटरसेप्टर रखा है, राइट। तो अब बाहर से किसी ने इस एरिया पे अटैक किया, इसको कमांड देने की भी जरूरत नहीं होगी, ये सिर्फ एक क्लिक मांगेगा, यानी कि तुरंत इन्फॉर्म करेगा ये कि अटैक हो रहा है। यहां पर सिर्फ एक क्लिक करना है, ऑटोमेटिकली टारगेट भी सेट नहीं करना है, ऊपर हवा में जाकर जो है वो आती हुई मिसाइल को ये ब्लास्ट कर देगा। तो ये इंटरसेप्टर होता है इस प्रकार का, राइट। तो ये चीज हम लोग को देखने को मिलती है। तो ऐसी टेक्नोलॉजीज भी एस फोर हंड्रेड में भी शामिल है। Air to surface defence system, defence system मतलब डिफेंस करना है, अटैक नहीं, डिफेंस करना है, वो उस चीज को भी समझो। वैसे ही ये इंटरसेप्टर है, राइट, सेम सेम टेक्नोलॉजी, इसी प्रकार का इंटरसेप्टर की आते हुए हमले को हवा में ही निपटा डालना, जिससे कि नीचे आई नहीं, मतलब रॉकेट नीचे तबाही ना मचाए, हवा में ही निपट जाए। तो ऐसी चीज हम लोग को देखने को मिली थी। और जो अटैक था उसमें तो अभी भी पैलेस्टीन का कहना है कि उनके पास अभी भी और बहुत सारे रॉकेट्स हैं, राइट, कि वो लगातार इस प्रकार के रॉकेट जो है वो दागते रहेंगे जब तक कि इसराइल जो है वो मतलब हार ना मान ले। तो ऐसी चीज हो रही है इनके बीच में, बहुत ही विश्व युद्ध छिड़ने वाली भी बात हो रही है, राइट, मतलब दोनों कंट्रीज के बीच में युद्ध छिड़ने की, बेहतरीन भयानक युद्ध छिड़ने की बात हो रही है। तो आयरन डोम क्या है? तो आयरन डोम लोहा गुंबद, मतलब कि आयरन डोम वर्ष 2011 में तैनात की गई एक कम दूरी की सतह से हवाई, यानी कि surface to air short range की सरफेस टू एयर या फिर ground to air defence system हम लोग को देखने को मिलती है। इसके अंदर एक रडार भी है और एक तमीर इंटरसेप्टर मिसाइल हम लोग को देखने को मिलती है। तामीर इंटरसेप्टर मिसाइल जो कि ट्रैक करती है और न्यूट्रलाइज करती है किसी भी रॉकेट को या मिसाइल को जो कि इसराइल के एरिया पर आता है। वही चीज मैंने आपको समझाई, इसराइल के पास जो भी रॉकेट आ रहा है या जो भी पर्टिकुलर अटैक हो रहा है इसराइल के ऊपर, तो वो हवा में ही उसको निपटा देगी। और काउंटरिंग करने के लिए, रॉकेट्स को काउंटर करने के लिए, ये अटैक करने के लिए नहीं, काउंटर करने के लिए, यानी कि आते हुए हमले को जो है वो ऊपर ही डिफेंस करने के लिए, राइट। जैसे एक होता है अटैक, एक होता है डिफेंस, मतलब आप किसी को मार रहे हो तो अटैक है, आप किसी से सिर्फ बच रहे हो तो you are defensing yourself, right. तो काउंटरिंग रॉकेट्स, आर्टिलरी और मोर्टार, सी रैम जिसको हम लोग बोलते हैं, राइट, जैसे कि एयरक्राफ्ट होते हैं, हेलीकॉप्टर्स होते हैं, अनमैंड एरियल व्हीकल्स होते हैं, यानी कि बिना इसराइल की इंफॉर्मेशन के अगर कोई यूएवी आता है, अनमैंड एरियल व्हीकल हो गया या हेलीकॉप्टर आ गया या कोई भी पर्टिकुलर एयरक्राफ्ट आ गया, तो उस पर भी ये अटैक कर सकता है, बट ये परमिशन लेगा पहले, राइट। बट परमिशन एक बार इसको अलॉट देनी पड़ेगी और ये तुरंत अपने टारगेट को सेट करके चले जाता है, यानी कि इसमें टारगेट को सेट करने की भी जरूरत नहीं पड़ती है, ऑटोमेटिकली अपने टारगेट को सेट करता है। सक्सेस रेट नब्बे परसेंट से ज्यादा है, मतलब कि इसका वार चूकता नहीं है।
और कैसे काम करता है ये और कैसे इतना इफेक्टिव है ये, तो आयरन डोम जो है वो तीन मेन सिस्टम इसके अंदर हम लोग को देखने को मिलते हैं जो कि एक साथ काम करते हैं, जो कि शील्ड प्रोवाइड कराते हैं एक एरिया को। मतलब कि एक जो एरिया है इसराइल जो है वहां पर किसी प्रकार का अटैक ना हो तो उसके लिए वो शील्ड प्रोवाइड करा रहे हैं, शील्ड। तो देखो क्या हुआ, डोम, हमने बात करी ना डोम, आयरन डोम, तो आयरन डोम ही नाम इसलिए पड़ा इसका क्योंकि ये इस प्रकार से डोम बन गया इसराइल के ऊपर कि कोई भी पर्टिकुलर अटैक होगा तो उससे इसराइल को ये बचा लेगा, राइट। तो ये डिप्लॉय करता है, हैंडल करता है मल्टीपल थ्रेट्स को, यानी कि एक साथ बहुत सारे भी अगर हमले हो रहे हैं तो एक साथ उन पूरे हमलों को जो है वो बचा लेगा ये, राइट। डिटेक्ट करता है, ट्रैक करता है, मतलब इसके अंदर वो एक रडार है जो कि डिटेक्ट करता है टारगेट को, ट्रैक करता है, राइट। कोई भी चीज अगर इनकमिंग हमला जो हो रहा है, कोई भी खतरा हो रहा है इनकमिंग इसराइल के पास आता हुआ, तो उसको स्पॉट कर लेता है, ट्रैक कर लेता है, right. Battle management and weapon control system इसके अंदर हम लोग को देखने को मिलता है, मिसाइल फायरिंग यूनिट है, राइट। तो ये सब चीजें इसके अंदर है। तो ये सभी वेदर कंडीशन में आराम से काम कर सकता है, चाहे दिन हो या चाहे रात हो। और क्या इस प्रकार का सिस्टम इंडिया के पास है? तो अभी मैं आपको एस फोर हंड्रेड की बात कर ही रहा था, देख लो यहाँ पर मेंशन है एस फोर हंड्रेड के बारे में। रशिया से हम लोग ले रहे हैं, यूएसए बहुत मना कर रहा है कि मत लो मत लो मत लो, और उसके बारे में मैंने आपको बता चुका हूँ, एक बार लेक्चर में पढ़ाया हुआ था कि यूएसए क्यों चिढ़ा हुआ है कि एस फोर हंड्रेड क्यों नहीं चाह रहा कि हम रशिया से लें, राइट। तो वाली चीज भी उसके बारे में पढ़ाया हुआ मैंने आपको। अगर आप रेगुलर जो स्टूडेंट्स हैं रेगुलरली फॉलो कर रहे हैं तो उस लेक्चर की लिंक जो है वो अगर आपको याद हो तो नीचे कमेंट बॉक्स पे लिख दीजिएगा, राइट। बाकी जो अभी नए नए जो स्टूडेंट जुड़े हुए हैं आगे कंटिन्यू रखिए, बहुत सारी चीजें आएंगी, ये सब टॉपिक्स फिर से रिपीट होंगे तब और बात करेंगे। अभी का जो आपका मेन टॉपिक है वो ये वाला हम लोग को इसराइल का देखने को मिल रहा है, इस सिस्टम की बात कर रहे हैं हम लोग, आयरन डोम इंटरसेप्टर की। तो इंडिया के पास एस फोर हंड्रेड की डील हालांकि हमने पूरी कर ली है, तो ये तीन जो खतरे हैं इंडिया के ऊपर उससे बचा सकती है, रॉकेट से, मिसाइल से और क्रूज मिसाइल से। और लॉन्ग रेंज तक, अभी ये इसराइल के पास तो शॉर्ट रेंज की यानी कि कुछ ही यानी कि दूरी पर ही ये जो है वो बचाव कर सकती है, बट ये वाला जो सिस्टम है ये लंबी दूरी तक बचाव कर सकता है, तीन सौ से चार सौ किलोमीटर की रेंज तक, यानी कि तीन सौ से चार सौ किलोमीटर दूर अगर कोई मिसाइल होगी तो उसको वहां पर जाकर अटैक कर देगा, राइट। तो ये वाली चीज है। और इंडिया के पास अभी Akash short range surface to air missile है और रशियन सिस्टम हम लोग को पेचोरा इंडिया के पास या पिकोरा, सॉरी पिकोरा इंडिया रशिया का हम लोग को देखने को मिलता है जो हमारे पास है, ठीक है। अब गाइस डिस्कस करेंगे national programme on advanced chemistry cell battery storage के ऊपर। तो नाम से ही समझ में आ जाना चाहिए आपको कि आज की डेट में हम लोग काम कर रहे हैं किसके ऊपर, इलेक्ट्रिक व्हीकल्स के ऊपर। तो उसके लिए हम लोग को एडवांस बैटरी स्टोरेज चाहिए, राइट, ज्यादा बैटरी स्टोरेज चाहिए, तो उसी पर ही ये बेसिकली नेशनल प्रोग्राम हमें देखने को मिल रहा है। कैबिनेट ने अप्रूवल दे दिया है, डिपार्टमेंट ऑफ हैवी इंडस्ट्री ने प्रपोजल रखा था कि production linked incentive national programme on advanced chemistry cell battery storage के लिए शुरू किया जाए, जिससे कि हमारी कंट्री के अंदर हम लोग मैन्युफैक्चरिंग शुरू कर दें बैटरीज की, इस प्रकार की एसीसी बैटरीज की। तो सबसे पहले तो मैं आप लोग को बताना चाहता हूं प्रोडक्शन लिंक्ड इंसेंटिव के बारे में, राइट, पीएलआई स्कीम के बारे में। वैसे तो कई बार पहले डिस्कस कर चुके हैं अपन लोग, राइट, प्रोडक्शन लिंक्ड इंसेंटिव के बारे में। तो आसान भाषा में अगर मैं आपको समझाऊं तो इस पर्टिकुलर स्कीम के तहत काम किया जाता है कि ये प्रोडक्शन लिंक्ड स्कीम जो है वो सिर्फ एसीसी बैटरी के लिए नहीं है, बल्कि मोबाइल्स के लिए भी होती है, मेडिकल्स की फील्ड में, फार्मा, फार्मास्यूटिकल की मैन्युफैक्चरिंग के लिए हम लोग को देखने को मिलती है, राइट। तो बहुत अलग-अलग वेरियस फील्ड पे होती है ये। इसमें मेनली टारगेट किया जाता है प्रोडक्शन के ऊपर कि हमारी कंट्री के अंदर प्रोडक्शन हो, और प्रोडक्शन को लिंक किसके साथ किया जाता है, इंसेंटिव के साथ, कि जो भी मैन्युफैक्चरर्स, एंटरप्रेन्योर्स जो सामने आते हैं, यानी कि जो इस, अ, स्कीम के तहत जो प्रोजेक्ट जो दिए गए होते हैं, जो एक्टिविटीज दी गई होती है जिस पर प्रोडक्शन करना होता है, वो अगर चूज करते हैं मैन्युफैक्चरर्स, उस पर इन्वेस्टमेंट करते हैं, राइट, उस पर काम करते हैं, तो उनको इंसेंटिव दिया जाता है, क्योंकि बेसिकली उनको अट्रैक्ट किया जाता है कि आप आओ इस फील्ड में जो है वो मैन्युफैक्चरिंग करो, अपना प्लांट वगैरह लगाओ, बिजनेस शुरू करो, तो उसके बदले में जो है वो आपको सपोर्ट प्रोवाइड किया जाएगा। तो ये चीज होती है प्रोडक्शन लिंक्ड इंसेंटिव के अंदर। आसान भाषा में ये चीज थोड़ी सी ध्यान में रखना, ठीक है, प्रोडक्शन लिंक्ड इंसेंटिव के बारे में कई बार हम लोग डिस्कस कर चुके हैं और ये टॉपिक रिपीटेड है, और जो भी टॉपिक रिपीटेड होता है उनकी, उनके चांसेस बहुत ज्यादा हम लोग को देखने को मिलते हैं कि, अ, एग्जाम में आने के, राइट। तो ये वाली चीज है। और 50 गीगावाट एसीसी और 5 गीगावाट आवर नीश एसीसी को बनाने के ऊपर, उसकी मैन्युफैक्चरिंग करने के ऊपर जो है ये प्रोडक्शन लिंक्ड इंसेंटिव को अब अलाउ कर दिया गया है कैबिनेट के द्वारा। इस स्कीम की बात करें थोड़ी सी तो देखो इक्यासी सौ करोड़ रुपए का प्रोडक्शन लिंक्ड इंसेंटिव स्कीम ये हम लोग को देखने को मिल रहा है। टेस्ला स्टाइल गीगा फैक्ट्री, फैक्ट्रीज जो है वो हम लोग को देखने को मिल रही है, बनाई जाएंगी, जो कि बैटरीज मैन्युफैक्चर करेंगी। प्लान ये है कि 50 गीगावाट आवर की मैन्युफैक्चरिंग कैपेसिटी की बैटरी जो है वो हम लोग बनाएं, एडवांस्ड केमिकल, अ, अ, केमिस्ट्री सेल या केमिकल सेल बैटरी हम लोग को देखने को मिलती है, एसीसी बैटरी, और इसमें टोटल 45,000 करोड़ रुपए का इन्वेस्टमेंट अट्रैक्ट किया जा रहा है इस स्कीम के थ्रू, राइट। तो ये वाली चीज है। और प्लान के पार्ट पर, यानी कि योजना के भाग के रूप में जो जिनको भी सिलेक्ट किया जाएगा बैटरी को मैन्युफैक्चर करने के लिए, तो उनको मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटी जो है वो एटलीस्ट 5 गीगावाट आवर की सेटअप करनी होगी और 60% डोमेस्टिक वैल्यू एडिशन 5 साल के अंदर करना होगा। यानी कि अगले 5 सालों में इतना प्रोडक्शन करना होगा कि हमारी कंट्री का 60% राइट, अ, डोमेस्टिक की जो नीड्स है वो फुलफिल हो सके एसीसी के मामले में। तो एडवांस केमिकल सेल्स या केमिस्ट्री सेल जिसको हम लोग बोलते हैं, ये है क्या? तो देखो ये जो है एक नया जनरेशन हम लोग को एडवांस्ड स्टोरेज टेक्नोलॉजी का देखने को मिल रहा है। आज की डेट में स्टोरेज बहुत ज्यादा उसकी रिक्वायरमेंट है, राइट, कि कम, कम साइज पर ज्यादा स्टोरेज रखना है। जैसे कि देखो मोबाइल फोन है, आज की डेट में ऐसे ऐसे मोबाइल फोन्स भी हम लोग को देखने को मिल रहे हैं जो दो-दो दिन तक चल रहे हैं, उनकी बैटरी की जो स्टोरेज कैपेसिटी है वो काफी ज्यादा हम लोग को देखने को मिलती है, राइट, ज्यादा पावर जो है वो अपने पास स्टोर करके रखती है। तो इसके अंदर जो इलेक्ट्रिसिटी है वो, वो उसको प्रोटेक्ट कर लिया जाता है इलेक्ट्रोकेमिकल के तौर पर या केमिकल एनर्जी के तौर पर। और जब भी, भी आवश्यकता होती है इ-, इस पर्टिकुलर इलेक्ट्रिसिटी की, तो उसे इलेक्ट्रिकल एनर्जी में अगेन कन्वर्ट कर दिया जाता है। मतलब कि इलेक्ट्रिसिटी को केमिकल के फॉर्म में स्टोर कर दिया जाता है, फिर जब भी, भी आवश्यकता होती है तो वो केमिकल एनर्जी में या पावर में जो है या इलेक्ट्रिसिटी में जो है वो कन्वर्ट हो जाता है। तो ये वाली चीज है इसके अंदर, अ, मतलब इस पर्टिकुलर बैटरी के अंदर इस प्रकार की।
और इस स्कीम के महत्व हम लोग को क्या देखने को मिलते हैं, तो इस प्रकार की एसीसी वाली जो बैटरी है, ये सेल जो हम लोग को देखने को मिल रहे हैं, इसकी मांग भारत में इस समय आयात के जरिए पूरी की जा रही है, यानी कि हम लोग इसकी डिमांड जो है वो इंपोर्ट के थ्रू फुलफिल कर रहे हैं। और हम लोग जब इंपोर्ट कर रहे हैं मतलब कि बाहर कंट्री को हमें पैसा देना पड़ रहा है, बट अगर हमारी कंट्री के अंदर ही इसकी मैन्युफैक्चरिंग शुरू हो जाएगी तो इससे फायदा क्या होगा, एक तो हमें इंपोर्ट नहीं करना पड़ेगा, हमें बाहर दूसरी कंट्री को पैसा नहीं भेजना पड़ेगा, राइट। और दूसरी बात, मैन्युफैक्चरिंग करेंगे तो एक टाइम पर हम सक्षम हो जाएंगे कि हम एक्सपोर्टर बन जाएंगे इंपोर्टर से। और एक और इंपॉर्टेंट बात, जब हम लोग इसकी मैन्युफैक्चरिंग करेंगे तो मैन्युफैक्चरिंग करेंगे तो एम्प्लॉयमेंट भी तो जनरेट करेंगे ना, बहुत सारे लोगों को जॉब्स मिलेगी। तो इस प्रकार से आपको पूरे पॉइंट्स लिंक करते हुए चलना है, राइट। कोई भी टॉपिक पढ़ रहे हो पूरे पॉइंट्स लिंक करते हुए चलना है आप लोग को। तो नेशनल प्रोग्राम ये एसीसी बैटरी स्टोरेज का जो हम लोग को देखने को मिल रहा है वो इंपोर्ट की डिपेंडेंसी को रिड्यूस कर देगा, कम कर देगा और सपोर्ट करेगा आत्मनिर्भर भारत इनिशिएटिव को। हम लोग आत्मनिर्भर बन जाएंगे। एसीसी की मैन्युफैक्चरिंग हमारे यहाँ होगी, बैटरी स्टोरेज के मैन्युफैक्चरर्स जो हैं उनको सिलेक्ट किया जाएगा एक ट्रांसपेरेंट कॉम्पिटिटिव बिल्डिंग प्रोसेस के थ्रू। सिलेक्शन के बाद फिर वो मैन्युफैक्चर करेंगे, राइट, और पूरी प्रक्रिया जो है वो शुरू हो जाएगी, दो वर्ष के अंदर अंदर हम लोग को देखने को मिलेगी, राइट। तो ये वाली चीज बताई जा रही है। तो इसी के साथ अपना ये टॉपिक खत्म होता है। आपको बता दें कि पॉलिटी का कोर्स आपके लिए अवेलेबल है, इस कोर्स को आप ज्वाइन कर सकते हैं, राइट। और Environment का कोर्स आपके लिए अवेलेबल है। कोर्स के लिए, कोर्स से रिलेटेड पूरी इंफॉर्मेशन यहाँ पर स्क्रीन पर लिखी हुई है, आप वीडियो को पॉज करके पढ़ सकते हैं। और कोर्स को ज्वाइन करने के लिए यहाँ पर पूरा लिखा हुआ है कि आपको nine seven one three two eight two eight three eight मेरा ये नंबर है, इस नंबर पर जैसे Environment का कोर्स चाहिए आपको या पॉलिटी का कोर्स चाहिए तो आप ये सिर्फ लिख कर भेज दें तो उसकी पूरी इन्फॉर्मेशन मैं आपको दे दूंगा, डेमो क्लासेस भी दे दूंगा। वैसे ही सीसेट का कोर्स अवेलेबल है, हिस्ट्री का कंप्लीट कोर्स अवेलेबल है, तो उसको आप ज्वाइन कर सकते हैं अपनी प्रिपरेशन को और अच्छा करने के लिए, राइट, जल्दी सिलेक्शन पाने के लिए, या फिर अगर आपके अभी तक कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं है टॉपिक से रिलेटेड आप ज्वाइन कर सकते हैं, राइट। तो इसमें आपको जो है वो हेल्प मिल जाती है, राइट, कम समय में जल्दी जल्दी आप जो है वो, अ, कर लेते हैं, यानी कि अ, अ, आपकी प्रोग्रेस बढ़ जाती है। तो सोशियोलॉजी का ये ऑप्शन है। बाकी UPSC की टेस्ट सीरीज भी अवेलेबल है, इसको भी आप ज्वाइन कर सकते हैं, राइट। बहुत सारे इनिशिएटिव आपके लिए, राइट। तो आप जो जिस भी एरिया में आप कमजोर हो उस एरिया को ऑप्ट करके जो है वो शुरू कर सकते हो अपनी तैयारी, राइट। जिस भी एरिया में कमजोर है, ऐसा नहीं है कि, अ, जो है वो मतलब पूरे ही पैकेज आपको परचेस करने होंगे, जैसा होता है ना अक्सर हर जगह पर कोर्सेज सभी लो, बंडल में लो, ऐसा कुछ नहीं है यहाँ पे। आप जिस एरिया में कमजोर हो ये सब एरियाज हैं आपके लिए ऑप्शंस अवेलेबल, जिस एरिया में कमजोर हो उस एरिया में अपनी तैयारी कर सकते हो, सब, सब भी ले सकते हो, वो डिपेंड करता है। काफी सारे मेरे स्टूडेंट हैं जिन्होंने सभी कोर्स लिया हुआ है, राइट, क्योंकि, अ, प्रिपरेशन एक ये वाली ऐसी होती है जिसमें और अच्छी क्लैरिटी मिल जाए तो क्या बुरा है, राइट। और जिस रेट में मैं आपको कोर्सेज ऑफर करता हूँ इस अफोर्डेबल रेट में और कहीं ऐसे कोर्सेज आपको नहीं मिलेंगे, राइट। और मात्र हंड्रेड रुपीज पर मंथ की फीस में आपको current affairs की पीडीएफ मैं प्रोवाइड कराता हूँ, जो आप डेली लेक्चर्स देखते हैं उनकी पीडीएफ आपको मिलती है। आपको print friendly handout notes provide किए जाते हैं, वीकली कंपाइलेशन आपको प्रोवाइड किया जाता है पीडीएफ का रिवीजन करने के लिए, और आपको मंथली मैगजीन दी जाती है। इतना सब कुछ मात्र हंड्रेड रुपीज पर मंथ की फीस में, और एक ऑफर भी अवेलेबल है, इस ऑफर को भी आप ले सकते हैं। current affairs के क्वेश्चंस को अगर आपको प्रैक्टिस करना है तो वो फैसिलिटी भी अवेलेबल है, वो भी आप ले सकते हैं। और और अगर ये सब कोर्सेज आपको चाहिए तो आप कांटेक्ट कर सकते हैं मुझसे nine seven one three two eight two eight three eight पर, एसएमएस के थ्रू, व्हाट्सएप के थ्रू या टेलीग्राम के थ्रू, ठीक है। तो और मेरा रिप्लाई आपके पास विद इन 24 आवर्स आ जाएगा। तो चलिए अब हम लोग मिलेंगे नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए bye bye, take care, have a great day ahead, tata.